जब भी आप Google या किसी भी search engine पर कुछ भी search करते हैं, तो आपको बहुत सारे results मिलते हैं, thousands of websites and millions of web pages, पर क्या आपने कभी ऐसा सोचा है, कि उन सभी results में, आखिर जो सबसे top पर हमें results दिखते हैं, उन में ऐसी क्या बात है, results हो हमारे पास इतने सारे हैं, इतनी सारी web pages में, इत उने सारे data में, उन top results में ऐसी क्या खास बात थी, कि जिससे उनकी ranking जो है, वो first page पर आई, या फिर सबसे starting में आई, तो देखिए, अगर आप अपनी website, अपने business को top पर किसी भी search engine पर rank करवाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको आना चाहिए search engine optimization, कि किस तरीके से आप online platforms पर top पर rank करेगी, search engine optimization सीख कर आप अपनी website को top पर rank करवा सकते हैं, और आप ही सोचिए कि कैसा होगा कि कोई भी person, जब भी आपके business से related, कोई भी keyword, कोई भी search कर रहा होगा search engines पर, तो आपकी website, आपके web pages उसे top पर दिखेंगे, तो आप सोचिए इससे आपका business, आपकी sales कि तो इस video में आप सीखने वाले हैं, complete search engine optimization, हाँ, बिल्कुल ये video थोड़ी सी बड़ी होने वाली है, क्योंकि जैसा मैंने बोला कि complete SEO आप सीखेंगे, तो video को end तक देखेगा, थोड़ा सा time रगेगा, लेकि video को end तक देखेगा, क्योंकि पूरी video देखने के बाद में, आप ए करके उसकी ranking को improve कर सकते हैं, और इस video की खास बात ये है कि ये video सबसे updated video है, अभी की algorithm के according इस video को खास आपके लिए प्रिपेर किया गया है, और completely free ये course हम आपके लिए लेकर आया है, उसे के साथ ही इस video में एक WordPress website को optimize करना, as well as एक non WordPress website को किस तरीके से हम optimize कर सकते हैं, कैसे एक रिपोर्ट बना सकते हैं, ये भी चीज़ें हमने इस video में discuss करी है, so make sure करें कि video को आप end तक देखें, जिससे आप अपनी website की ranking improve करके अपने business को boost कर बाएं, और इसी तरह कि important courses, complete videos, WS Cube Tech आपके लिए लेकर आता रहता है, so make sure करें कि आप WS Cube Tech को ज़रूर subscribe करके रखें, और विडियो खतम होने के बाद में, अगर आप कुछ भी विडियो से सीखें, तो like करना बिल्कुर भी मत भूलेगा, और comment करके मुझे जरूर बताइएगा कि आपका experience कैसा रहा, और जिस तरह से अभी तक आपने हमें इतना support दिया है, मुझे उमीद है कि इस video को भी आप उतना सब्सक्राइब करेंगे, तो जाद से जाद से शीखना शुरू करते हैं, अगर आपका भी यही जवाब है तब तो जरूर आपको यह विडियो न तक देखनी चाहिए, क्योंकि इस वजियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आखिर सब्सक्राइब करने हैं, और आपका Search Engine Optimization यानि SEO आखिर है क्या Hello everyone, I am Harmeet, welcome you all on WS Cube Tech YouTube channel So, जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर Search Engine Optimization होता क्या है क्योंकि भली आप किसे इंटर्व्यू के लिए जा रहे हैं या फिर आप आगे किसी को training देंगे या फिर कहीं भी अगर काम करेंगे और आप किसी client को बोलता है कि मैं आपकी website का SEO करना चाहता हूँ तो at least आपको खुद को पता होना चाहिए कि SEO यानि Search Engine Optimization होता क्या है तो देखिए Search Engine Optimization दो words से मिलकर बना है दो शब्दों से पहला है Search Engine और दूसरा है Optimization पहले बात करते हैं Search Engine की तो Search Engine क्या होता है Search Engine एक software system है जो की worldwide web से यानि internet से जो information को search करने के लिए या फिर information को ढूणने के लिए बनाया गया है क्योंकि जैसे आपको बता है कि हजारों websites है लाकों TVs of data यहाँ पर पढ़ा है तो उस data को कहीं से धून कर लाने वाला एक system बनाया गया है जिसे हम कहते हैं Search Engine अब optimization की बात करते हैं तो optimization क्या होता है तो जी optimization का मतलब होता है किसी चीज को perfectly इस्तिमाल करना किसी चीज का best use करना तो अब यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि Search Engine Optimization में हम Search Engine का best optimization करते हैं यानि Search Engine को अपने फाइदे के लिए बहतर दरीके से इस्तिमाल करते हैं अब आप सोचिए कि आप Search Engine को कैसे आप सितिमाल कर सकते हैं तो अगर मेरी website है मेरा अगर business है तो मैं नहीं चाहूँगी कि कोई भी person जब भी मेरे business से related मेरे service से related मेरे product से related कुछ भी type करें किसी भी search engine में तो उसे मेरी website टॉप पर दिखे तो यही best इस्तिमाल जो है Search Engine का वो हम करते हैं Search Engine Optimization में अब यहाँ पर सवाल आता है क्या हम Search Engine को Optimize कर सकते हैं तो देखिए Search Engine एक software system है जो की बहुत ही ज़ादा मेहनत के बाद बना है और काफी ज़ादा secure network है तो Search Engine के जैसे मान लीजे अगर मैं Google का ही example लेती हूँ तो क्या आप Google के backend में जाकर और उसके साथ छेठचाड कर सकते हैं आप कुछ उसका इस तरह से चेंज कर सकते हैं algorithm या उसकी coding चेंज करके क्या अपनी website को top पर ला सकते हैं नहीं तो basically अगर मैं बहुत ही simple language में बात करूँ तो Search Engine में आप Search Engine को optimize नहीं करते बलकि आप अपनी website को बहतर दरीके सो optimize करते हैं जिससे आप Search Engine का best फायदा उठा सके for example अगर मेरा एक designing showroom है मैं designer dresses बनाती हूँ ये मेरा business है और मैं चाहती हूँ कि जब भी कोई person search करे designer dresses in Delhi तो उसे मेरा business मेरी website सबसे top पर दिखे होगा ना amazing तो बस यही हमें करना है कि अपनी website को इतना बहतर तरीके से optimize करना है कि वो search engine पर top rank पर दिखे जिससे मेरा business बूस्ट हो मेरी conversion rate बढ़े और ultimately मेरा business ग्रो करे और यही सारी चीजें हम इस course में सीखने वाले हैं क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपकी life में Google ना होता तो life कैसी होती तो आज की इस video में मैं आपको तीन important सवालों के जवाब देने वाली हूँ पहला सवाल है कि search engine होता क्या है दूसरा सवाल यह है कि अगर search engine जैसे गूगल की हम बात करें वो अगर हमारी life में नहीं होता तो क्या होता तीसरा सवाल यह कि जब भी हम search engine की बात करते हैं तो क्या सिर्फ Google ही एक search engine है या फिर ऐसे बहुत सारे search engines है तो यह तीन important सवालों के जवाब मैं आपको देने वाली हूँ आज की इस एक video में तो जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले है search engine की तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर search engine होता गया है तो search engine एक software system है जो की इस तरह से design किया गया है कि वो जो यह information का जो database है उसको user के query के according search कर सके यानि कोई भी person जब भी related keyword type करे related query search करे search engine में तो वो इतना जो यह worldwide web है इतना जो यह network है जो इतनी सारी information पढ़ी है net पर उसमें से related information को search करके उस user को दे सके तो ऐसा यह एक system software है और इसी को ही हम search engine कहते हैं अब चलिए बात करते हैं कि अगर search engine नहीं होता तो हमारी life कैसी होती तो देखिए जैसे अभी अगर मुझे Ferrari का price पता करना है तो मैं Google पर simply लिखूंगी कि price of Ferrari और मुझे काफी सारे options दिख जाएंगे और जो भी मेरी query है उससे related information मुझे दिख जाएगी लेकिन अगर search engine नहीं होता तो आपको यह पता कैसे चलता कि Ferrari की price कौन सी website पर लिखी गई है तो ऐसे में आपको क्या करना रहता कि जो भी website को आपको search करना है उसका URL और URL का मतलब है एकदम सही URL आपको type करना रहता अपने web browser में तो अब हमारे बास search engine है तो हम directly Ferrari की price जो है search करेंगे और हमें information मिल जाएगी तो अगर आपकी life में search engine नहोता तो एक-एक website का URL आपको याद रखना होता जैसे कि हम phone numbers याद रखते थे पहले time में सो वैसे आपको एक-एक URL याद रखना रहता और आपको ये भी याद रखना पड़ता कि कौन सी website पर कौन सी इंफोमेशन पड़ी है और I think वो बहुत जादा मुश्किल काम होता तो आप समझ सकते हैं कि search engines ने हमारी life को कितना easy बनाया है अब बात करते हैं कि क्या Google ही एक search engine है तो ऐसा नहीं है काफी सारे search engines है जिसमें से आप Google को जानते हैं उसके अलावा top 3 के अगर मैं बात करूं तो number 1 पर Google है फिर Yahoo और एक Bing से मैं बाइजू की बात करती हूं तो बाइजू search engine चाइना में बहुत ही जादा popular है approximately 85% जो market share है चाइना का वो बाइजू ने ही cover किया हुआ है अगर मैं बात करूं Yandex की तो Yandex रशिया का एक बहुत ही popular search engine है 50% लोग वहां के Google यूज करते हैं उसके अलावा जिन लोगों को privacy का issue रहता है क्योंकि आपको पता है कि Google कहीं ना कहीं हमारा data जो है store करता है तो ऐसे में एक ऐसा search engine है जिसका नाम है duck duck go I know नाम थड़ा सा funny है बट ये जो search engine है इसे वो लोग use करते है जिनको privacy की concern होती क्योंकि ये जो duck duck go जो search engine है ये आपका data save नहीं करता तो privacy का concern रखने वालों के लिए लोगों के लिए ये perfect है तो ये मैंने आपको को search engine के बारे में बताया और मैंने आपको ये भी बताया कि search engine होता क्या है तो ultimately अगर हम कहें तो search engine ने हमारी लाइफ को बहुती better और comfortable बनाया है अब हम next videos में जानेंगे कि आखिर search engine काम कैसे करता है कैसे आप इसको अपनी websites को optimize कर सकते हैं कि वो हर एक search engine पर top rank करें तो ये हमारा complete course चल रहा है search engine optimization course यानि SEO तो SEO course में हर एक video आपको देखनी है क्योंकि ये advanced course होने वाला है हान जी तो अब मुद्धे पर आते हैं कि search engines काम कैसे करते हैं पहले न मतलब जब मैं इस फील्ड में नहीं थी तो मुझे ऐसा लगता था कि search engine कैसे काम करते हैं कि जब भी हम कुछ टाइप करते हैं जैसे अगर मैंने टाइप किया Google पर कि black dress तो Google का जो search engine है वो जाता है websites पर और देखता है कि कहां black dress पढ़ी है कहां black dress पढ़ी है और वो मुझे आकर results दे देता है पहले मुझे ऐसा लगता था लेकिन ऐसा नहीं होता है जो आप कुछ भी टाइप करते हैं कुछ भी आप keyword टाइप करते हैं उससे पहले Google एक बहुत ही important role play कर चुका होता है पहले ही कुछ functions कर चुका होता है उसके बाद में आपको results दिखाता है चीचे तो one by one step by step हम समझेंगे कि आखर ये search engine काम कैसे करता है तो देखिए आपको पता है कि internet पर यानि वर्ल्ड वाइड वेब पर बहुत सारा data पढ़ा है बहुत सारा मतब thousands of millions of TBs यहां पर data यहां पर रखा है तो उस data को जब भी upload करता है creator जैसे अगर मैंने website बनाई तो मैंने कोई blog upload किया कोई images upload की कोई भी मैंने changes अपनी website में किये या फिर कोई नई website आई तो ऐसे में google का crawler हमें से कहते हैं तो crawler या फिर आप इसमें spider भी कह सकते हैं तो crawler जाता है और उस सारे data को crawl करता है यानि उस पर rankता है देखता है कि कौन सी चीज कहां पढ़ी है इस website पर क्या content पढ़ा है यह कुछ भी search करने से पहले ही वो सारे content को जाकर crawl कर रहा है देख रहा है कि कौन सी चीज कहां पढ़ी है और उस सारे data को उठा के अपने local server server का मतलब आप यह समझ रहेज़े कि google की जो खुद की hard disk है उसमें वो save कर रहा है तो यहाँ पर क्या किया है जैसे मैं google की ही बात कर रही हूँ जिससे आप बेटर तरीके से समझ पाएं लेकिन यहाँ मैं हर एक search engine की बात कर रही हूँ तो search engine का crawler यानि spider data को crawl करता है internet पर जितना भी data available है और उसको उठा कर अपने local server में put कर देता है local server को हम नहीं देख सकते वो उनका locally hard disk पढ़ा है किसी के hard disk को आप access नहीं कर सकते है तो वो local server में अब वहाँ पल Google के जो indexers है तो Google के indexers इन ही local server को क्या करते हैं indexing करते हैं यानि different categories में divide करते हैं जैसे कि अभी एक website बनी उस पर black dresses, pink dresses maroon dresses ऐसे बहुत सारी dresses पढ़ी है मैं सिर्फ एक example ले रही हूँ तो Google सिर्फ आज़ डेटा उठाएगा और उसको local server में डाल देगा अब indexer क्या करेंगे कि black dresses को अलग पुट करेंगे black shirts को अलग कर देंगे उसके अलावा जो shirts है total जो उनकी अलग category बन जाएगी तो मतलब जो indexer का काम है वो है categorize करना कि जितना भी local server पर data पढ़ा है search engine के उसको categories में divide कर देना जिससे कि Google relevant results अपने user को दे पाए तो ये काम होता है indexes का तो इसके लिए मैं आपको एक example देना चाहती हूँ जिससे आपको इतनी प्रोसेस काफी कि अच्छे से समझ में आ जाए देखिए मेरे पास एक library है मैं एक library manage करती हूँ तो अब इसी concept को मैं एक example के तौर पर समझाना चाहूँगी कि first कीजिए कि मेरी एक library है चीक है या फिर क्या लिजे मेरी एक किताबों की दुकान है तो मैंने कहीं से किताबें खरीदी बहुत सारी अपनी shop के लिए या मेरी library के लिए और मैंने बहुत सारा lot मंगवाया तो loading taxi आई, truck आया जिसमें मेरी सारी books आई तो मेरे पास तीन प्यॉन है तो उसमें से मैंने एक प्यॉन को भेजा कि आप जाईए और उस truck में से सारी जो books हैं उसको उठाकर लेकर आईए तो उस प्यॉन ने क्या किया सारी books को उठाया और मेरा जो hall था, library का main hall था वहाँ पर उन्होंने धेर लगा दिया चीके, तो जो मेरा पहला प्यॉन था उसका नाम था crawler यानि spider तो उसने क्या किया, डेटा को उठा के लाया और यहाँ पर fake दिया, मतलब local server में, यानि मेरे hall में रख दिया अब मैंने अपने दूसरे प्यॉन को बोला, कि आप जाईए वो जो वहाँ पर किताबें रखी हैं उन किताबों को category wise की लग हो गई, English की किताबें अलग हो गई, फिर Hindi और English में जैसे साइटे की यानि literature की अलग हो गई, economics की अलग हो गई, maths की अलग हो गई, text books अलग हो गई, magazines अलग हो गई, newspaper अलग हो गई, तो मैंने उन्हें बोला, कि आप ये सारी categories में क्या कीजिए, सारी books की जो shelves हैं उनको ज जमा दिया अब मेरा जो दूसरा प्यॉण हुआ वो क्या कहलाया वो कहलाया indexer चीके क्योंकि इसने क्या किया categories में मेरे data को save करके रख लिया अब यह जो मेरा data जमा हुआ है categories बनने के बाद में जो मेरा data जमा हुआ है वो है मेरा main server यानि Google का main server जो कि हमारे साथ transfer जुडा हुआ है जब यहांपर 20聊 का काम क्ताप हुगया तो अब बारी आती है तीसरे प्यॉण की यानि अब काम है तीसरे प्यॉण का अब तीसरे प्यॉण का क्या काम है यह सुनिएगा कि जब भी कोई user आएगा और user बोलेगा कि मुझे ये चीज़ चाहिए तो वो तीसरा pion भाग कर जाएगा और जहाँ जहाँ indexers ने book रखी है उसको user की query के recording उसे वो book ला कर देगा कि जैसे वो कहता है कि मुझे English language में literature की किताब चाहिए तो वो pion जाएगा और ढूंड कर वो किताब लेकर मेरे user को देगा और वो user को कैसी किताब देगा बहुत ही relevant किताब देगा जो भी उसे चाहिए तो यही Google करता है कि सबसे पहले crawling हुई crawling के बाद में indexing हुई और फिर Google की जो ranking algorithms है जैसे कि हमने बहुत सारी ranking algorithms की हम बात करेंगे कि किस तरह से Google ranking देता है तो उन ranking algorithm के basis पर Google आपको results दिखाता है ranking में क्योंकि indexing तो सारी हो गई, categories तो बढ़ गई लेकिन उसमें पहले कौन सा result आपको दिखाना है दूसरे नमबर पर कौन सा दिखाना है, तीसरे कौन सा दिखाना है, इमेजस में कौन सी images दिखानी है यह सारी चीज़े ranking algorithm करती है, तो पहला हुआ crawling, दूसरी हुआ indexing और तीसरे में हम ranking की बात कर रहे हैं तो जब भी आप Google पर कुछ भी type करते हैं, तो आपको जो result page दिखता है, उसे हम कहते है SERP या फिर SCRP यानि search engine result page तो search engine result page पर जिस भी ranking में आपको results दिखते हैं, वो कौन decide करता है, वो decide करती है Google की ranking algorithm अब वो ranking algorithm क्या होती है, यह हम next videos में समझेंगे और उन सभी ranking algorithm पर काम कैसे करना है, किसको कैसे समझना है, यह सारा हम इस course में बात करेंगे, जिस course की आप ये video देख रहे हैं description box से आपको link मिल जाएगा, जिसमें complete SEO course हम देख रहे हैं अब यहाँ पर कुछ लोगों को ये doubt रहता है, कि हमें न सिर्फ ranking पर ही काम करना है, कि rank पर कि SEO की definition यह होती है, कि हमें rank करवाना top पर जी नहीं, सिर्फ हम ranking की बात नहीं करेंगे, हम ये भी बात करेंगे, कि कैसे आप better crawling करा सकते हैं अपनी web pages, अपनी website की, कैसे better indexing हो सकती है आपकी, और फिर ranking की हम बात करेंगे तो मैं एक भी point आपका नहीं छोडने वाली, सारे points हम इसी course में complete करेंगे so make sure आप चानला को subscribe करके रखें and I hope कि आपको थोड़ा idea लगा होगा कि search engine काम कैसे करता है वैसे हम आगे भी और भी depth में इसकी बात करते रहेंगे, अभी मैंने as beginner आपको जतना जानना चाहिए, उतनी मैंने बात की है हर काम को करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है सही तरीका और एक होता है गलत तरीका वैसे ही SEO करने के भी दो तरीके होते हैं, सही तरीका जिसे हम बोलते हैं white hat SEO और एक होता है गलत तरीका जिसे हम बोलते हैं black hat SEO आज की इस वीजियो में हम बात करेंगे कि White Hat SEO और Black Hat SEO आखिर होते क्या हैं, क्या-क्या टेक्निक्स इन में यूज की जाती हैं, और साथ ही मैं आपको ये बताऊंगी क्या Real Life में यानि Practical World में Black Hat SEO का इस्तेमाल किया जाता है या नहीं, ये सारी जानकारी मैं आपको आज की इस तो White Hat SEO जिसे हम बोलते हैं Ethical Way of SEO, यानि SEO करने का सही तरीका, Ethical तरीका, White Hat SEO का एक और नाम है जिसे हम कहते हैं Organic SEO, यानि जो सही तरीके से Naturally किया जाने वाला SEO, चीक है? तो कहने का मतलब ये है कि वो SEO की टेखनीक, जिसमें आप Search Engines की Guidelines या फिर Search Engine की Restrictions का पालन करते हैं, उनको Follow करते हैं, वो हमारी क्या हो जाती हैं? जिसमें हम Lawfully, जो Search Engine की Laws हैं, Search Engine की Rules हैं, उनको बिना तोड़ते हुए, हम क्या कर रहे हैं? हमारा SEO कर रहे हैं और वेब साइट को First पर या फिर First पेज पर रैंक करवाने की कोशिश कर रहे हैं, ये होता है White Hat SEO. वहीं अगर मैं Black Hat SEO की बात करूँ, तो Black Hat, यानि Unethical Way of Doing SEO, यहां पर हम वो तरीके इस्तेमाल करते हैं, जिनका Google ने या फिर बाकी Search Engines ने जिनको BAN किया हुआ है, जिन पर Restrictions लगाई हुए हैं, कि ये टेक्निक्स आपको Follow नहीं करनी हैं, हम आगे इस वीडियो में जाने के कि क्या ठेक्निक्स हम यूज कर सकते हैं Black Hat में, और जैसे मैंने बताया, आज मैं आपको एक important question, क्या practical life में Black Hat SEO का हम यूज करते हैं, इसकी भी मैं बात करूँगी, तो Black Hat SEO, यानि गलत तरीका SEO करने का, जहां पर हम Search Engine की Guidelines को, Search Engine की Rules को, Restrictions को Follow नहीं कर रहे हैं, कि अगर pages पर, यानि सब पर नहीं दिखेगी, तो वो हमारे लिए बहुत बड़ा loss होगा, अब एक और बात मुझे यहाँ पर आपको बता रहें थी, कि White Hat SEO और Black Hat SEO, ये आखिर हैं क्या, ये SEO के types हैं, या पर ये SEO की techniques हैं, तो देखिए White Hat SEO और Black Hat SEO, SEO करने की techniques हैं, यानि strategy के basis पर, techniques के basis पर, अगर मैं दो categories में divide करूं SEO को, तो वो होंगी White Hat SEO and Black Hat SEO, तो सबसे पहले बात करते हैं, White Hat SEO की, क्या-क्या techniques, क्या-क्या तरीके इस्तेमाल किये जाते हैं, देखिए White Hat SEO में हम focus करते हैं, human audience पर, और जो हमारी audience है, उसे satisfy हम करें, हमारी audience को relevant, better results मिलें, जब भी वो कोई query type करें, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम content optimize करेंगे, यानि हमारा जो content है, वो बहुत ही बहतरीन तरीके से हम लिखेंगे, उसको optimize करेंगे, उसमें better keywords जा लेंगे, यानि अच्छी keyword research करेंगे, keyword को सही जगा पर put करना, ये मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगी कि कहां-कहां आप keywords put करेंगे, कैसे करेंगे, उसके अलावा जैसे मैंने बोला कि content human audience पर focus कर रहे हैं, तो content बहुत ही बहतरीन हो, quality content आप अपनी audience को deliver करेंगे, और अपने pages पर relevant links हम add करेंगे, उससे होगा ये कि audience एक page से दूसरे page पर easily जा पाए, लेकिन दोनों pages क्या हो, relevant हो, तो हमें जबरदस्ती के links पुट ना करके, हम relevant links पुट करें, और अगर हम backlinks भी create कर रहे हैं, तो वो भी relevant backlinks हो, अच्छी साइट से, ऐसा नहीं कि हम spamming नहीं करेंगे, एक अच्छी तरीके से हम backlinks create करेंगे, उसके अलावा हम काम करेंगे हमारी website के technical aspects में, यान तो बेटर हम technical SEO करेंगे, जिससे website में जो भी technical difficulties है, technical hurdles है, वो सारी remove हो जाएं, हमारी website के page load time पर भी हम काम करेंगे, और उसे कम करने की कोशिश करेंगे, जिससे user experience बेटर हो, तो ultimately, white hat SEO में हम focus करते हैं, कि हमारा जो user है, हमारी जो audience है, उसका experience बेटर हो, और ये सारी जो techniques, ज आपको बताऊंगी, कैसे आप इनको use कर सकते हैं, कैसे अपनी audience को better experience दे सकते हैं, तो ये हमारी कुछ techniques थी, जो की white hat SEO में आती है, अब चलिए बात कर लेते हैं, black hat SEO की techniques की, तो black hat SEO की सबसे जो popular technique है, उसे हम कहते हैं, keyword stuffing, white hat SEO में मैं आपको बताया है, कि वहाँ पर हम keywords को place कर आते हैं, अब keyword की placement एक natural तरीके से होनी चाहिए, ना कि आप over stuffing करके, बार बार एक keyword को repeat करके, for example, अगर मेरा digital marketing से related कोई web page है, मैं चाहती हूँ वो digital marketing word पर rank करे, तो मैं हर एक line में digital marketing, marketing, digital, digital marketing, यही word बार बार repeat कर रही हूँ, तो ये एक example है keyword stuffing का, तो keyword stuffing बिल्कुल black hat तरीका ह है, तो keyword stuffing हमें नहीं करनी है, उसके रावाद दूसरा important तरीका, जो कि हमें लगता है, कि black hat SEO नहीं है, बट वो होता है, that is duplicate content, duplicate content, किसी का content copy करके, उसको paste कर देना, अपनी website पर, अपने web pages पर ये एक black hat technique है, और duplicate content में, अगर आप paraphrasing भी करते हैं, अपने articles की, तो वो भी black hat का part होता है, तो make sure कि आप duplicate content ना लिखें, ना ही अपने web page पर post करें, और original content, quality content आप post करें, उसके अलावा एक और black hat technique, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, उसे हम कहते हैं, cloaking, cloaking का मतलब होता है, कि cloaking ये जो word है, ये इसका मतलब है, कि आप अंदर से कुछ और है, और आपने कुछ और कह सकते हैं, परदा लगाया हुआ है, या फिर clock किया हुआ है, छुपाया हुआ है खुद को, तो यानि web page पर content तो कुछ और है, लेकिन हम अपने crawler को कुछ और content के keywords दिखा रहे हैं, इसमें बहुत सारी तरीके की clocking आप देखेंगे, आप HTML clocking देखेंगे, JavaScript clocking देखेंगे, client server clocking देखेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको follow नहीं करनी है, क्योंकि जैसा मैं बता चुकी हूँ कि अगर आप blackhead SEO यूज करते हैं अपनी website पर, तो आपकी website blacklist हो सकती है, और blacklist होने का मत्तब कि वो search engine pages पर, यानि serv पर नहीं दिखेगी, तो वो हमारे बहुत बड़ा लॉस होगा, उसके अलावा एक और blackhead technique वो है hidden text और hidden links, आपकी for example जैसे आपकी web page पर white background है, और आप white ही text से कुछ keywords दिख रहे हैं, अब वो user को तो देखेगा नहीं, लेकिन हमारा जो crawler होगा, उसको वो words दिखेंगे और उसके recording आप expect करते हैं, कि आप rank कर ज बहुत यूज की जाती थी, लेकिन अभी जैसे मैं आपको algorithms के बारे में बताया, ताइम्स के साथ ये algorithms आई हैं, और इन ही algorithms के बाद में, गूगल ने इन सारी techniques को blackhead कंसिडर करना शुरू किया है, और इसके लावा कई सारे लोग करते हैं, जिने हम link spamming कहते हैं, कि बहुत सा farming एक word होता है, different different links को अपनी web pages पर post करना, तो ये सारी चीजें count होती हैं blackhead techniques में, so ये थी हमारी कुछ blackhead techniques, अब सवाल बहुत ही important, क्या हम real life में blackhead SEO use करते हैं, देखिए, इसका मैं जवाब आपको सिर्फ इतना दूँगी, कि हम जब भी practical काम करते हैं, हम पूरा try करते हैं, क SEO की techniques use करें, लेकिन कई बार, कई बार आपके पास ऐसे clients आएंगे, जिनको fast results चाहिए, जिनके पास organic ही उनको reach चाहिए, यानि इतना budget नहीं है जिनका, तो उस case में आपको whitehead SEO ही use करना है, लेकिन 1 या 2% कई लोग use करते हैं, लेकिन again में ये चीज़ बोलूँगी, कि जो वो 2% define करना, calculate करना ये बहुत मुश्किल है, कैसे आप पता लगाएंगे कि मैंने ये 2% blackhead किया है, तो वो एक बहुत ही experience के साथ आप चीज़ सीखेंगे, लेकिन अभी अगर आप एक फ्रेशर हैं, तो ये चीज़ें इंप्लिमेंट मत कीज़ेगा, क्योंकि इससे आपकी client की website को आपकी website को बहुत बड़ा लॉज जेलना पड़ सकता है, और एक और भी बात में आपको बताना चाहूंगी कि whitehead SEO अगर हम 95% तक कर रहे हैं, और अगर मैं 5% तक बात करूं blackhead techniques की, तो ये मिलकर बनता है greyhead techniques, और मैं कहूंगी कि mostly as practical world में greyhead technique को यूज किया जाता है, लेकि again, कि कब वो grey, black हो जाए, आपको पता भी नहीं चलेगा, तो ये सारी चीज़ें बहुत ही experience के बात में आपको समझ में आती हैं, तो अगर आप एक फ्रेशर हैं, अगर आपने recent DSTU शुडू किया है, काफी सालों का अगर आपके पास experience नहीं है, तो आप blackhead techniques को मत follow कीजेगा आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि on-page SEO और off-page SEO आखिर होता क्या है, ये वीडियो तो आपने बहुत बार देखी होगी, तो एक काम करते हैं, आज इस वीडियो को थोड़ा सा twist के साथ समझते हैं, कि normally आपने सुना होगा कि types of SEO, मतलब on-page और off-page, तो फिर blackhead and whitehead फिर ये क्या हैं, क्या ये types हैं, तो ये जो सारे answers हैं, इनके सब के जवाब मैं आपको आज की इस एक video में दूँगी, तो make sure आप video को end तक देखें, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, तो जैसा मैंने बताया, आज हम on-page और off-page SEO की बात करेंगे, तो उससे भी क्या तरीका यूज करते हैं, हमारी क्या हम website पर SEO कर रहे हैं, या हम website के बाहर जाके SEO कर रहे हैं, इस पर depend करता है कि वो on-page है या off-page है, लेकिन अगर मैं black hat या फिर white hat SEO की बात करूँ, तो ये SEO करने की techniques है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी video में बताया था, कि हर काम को करने क ये दो तरीके होते हैं, एक सही तरीका और गलत तरीका, तो तरीका मतलब techniques, तो इसलिए मैं गयाना चाहूंगी कि black hat and white hat या फिर जो मैंने gray hat की बात की थी, तो ये सारी techniques है SEO करने की, लेकिन अगर मैं types of SEO की बात करूँ, और अगर आपसे कोई पूछता है, मान लीजे, interviewer ही confusion आपका clear हुआ होगा, लेकिन साथ साथ मैं आपको कुछ चीजें भी बताती जाओंगी, जिससे ही confusion और जादा आपका clear होता जाएगा, तो जी, अब जैसे हम बात करने वाले हैं types of SEO की, तो तीसरा जो भी मैंने technical word बोला है, उसको मैं एक बार side में रख रही हूँ, अभी मै यहाँ पर जो main बात करूँगी, वो करूँगी, on-page SEO की, और off-page SEO की, तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर यह differentiation क्यों है, यह दोनों चीजें क्या होती है, क्योंकि SEO तो SEO होता है, तो on-page, off-page क्या होता है, तो देखिए, SEO का मैंने आपको मतलब संजाया था previous videos में, नहीं search engines के according optimize करते हैं, search engine के according उनको कह सकते है, search friendly बनाते हैं, जिससे कि हमारी जो website है, हमारा business है, वो top पर rank करें, जब भी कोई related keywords type करें, किसी भी search engine में, चीक है, अब जब भी हम SEO करना शुरू करते हैं, तो उसमें सवाल आता है, कि कैसे हम SEO करें, तो देखिए, वो SEO, या फिर मैं कहूंगी, वो optimization, जो कि हम अपनी website पर करते हैं, अपने web pages पर करते हैं, या फिर आप कह सकते हैं, वो optimization जो कि हमारे control में है, उसे हम कहते हैं, on page SEO, वो SEO जो कि आपके pages पर होता है, चाहे मैं उसके structure की बात करूँ, यानि HTML की बात करूँ, या फिर मैं उसके content की बात करूँ, उ आप control कर सकते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, on page SEO, चीक है, अब दूसरे hand पर मैं बात करती हूँ, off page SEO की, तो off page SEO का मतलब होता है, वो optimization, जो कि आप अपनी website से बाहर जाकर, यानि या तो दूसरी websites पर, दूसरे servers पर जाकर करते हैं, उसे हम कहते हैं, off page SEO, अब इनकी techniques की बात क करते हैं, कि आखिर on page SEO, और off page SEO में क्या क्या techniques, क्या क्या तरीके इस्तेमाल किये जाते हैं, तो on page में again, दो तरह की techniques की जाती हैं, white hat, black hat, off page में भी black hat, white hat, दोनों techniques की जाती हैं, तो I hope अब आपको थोड़ा से clear हो रहा होगा, कि on page, off page क्या होता है, black hat, white hat, grey hat, ये सारी चीज फाइल हैं, उसको अच्छे से optimize कर लें, वो कैसे करते हैं, वो आपको आने माली वीडियो में बताऊंगी, उसके अलावा हम content optimize कर लें, हमारे जो content हो, वो keywords rich हो, हमारा URL अच्छे से optimize हो, हमारी जो headings हो हमारे content में, वो अच्छे से optimize हो, हमारी images हैं, जो हमारी web pages पर हैं, वो अ पारी techniques on page में आती हैं, जैसे मैंने बताया on page का मतलब वो चीज़ें जिनको हम control कर सकते हैं, जो हमारे pages के उपर होती हैं, यानि on the pages होती हैं, उने हम कहते हैं on page SEO, वहीं अगर मैं off page SEO की बात करूं, तो off page SEO में, जैसे कि जब भी हम website बनाते हैं, तो उस website की URL हम किसी दूसरी website में paste करते हैं, या तर उनसे paste करवाते हैं, तो वह back links बनाना, मतलब किसी दूसरी website के थूप, हमारे पास audience है, ये सारी चीज़ें करना, उसके अलावा, domain authority बढ़ाना, ये सारी चीज़ें हम off page में करते हैं, उसके अलावा, social media पे हमारे business की, हमारे website की reputation को increase करना, ये सारी की तेकनिक्स हैं, वह हम कैसे यूज करेंगे, इसमें भी कुछ black hat होंगी, कुछ white hat होंगी, और कुछ मिला के हमें grey hat करना है, तो वह कैसे हम करेंगे, वह सारी चीज़ें हम इस course में जो अभी आप course देख रहे हैं, ये एक वीडियो है, उस course की जिसका नाम है complete SEO tutorial लेका complete SEO course ज जब भी हम technical words सुनते हैं, तो हम थोड़ा सा घबरा जाते हैं, कि पता नहीं क्या technology की हम बात कर रहे हैं, क्या चीज टेकनिकल है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुती simple language में समझाने वाली हूँ कि technical SEO क्या होता है, और जब भी हम technical SEO की बात करते हैं, तो उसमें क्य क्या क्या तरीके, क्या क्या techniques यूज की जाती हैं, यह सारी चीजे हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे, और जो previous video में मैंने question arise किया था कि technical SEO, क्या यह SEO का तीसरा टाइप है, या फिर या on page या off page का ही एक पार्ट है, तो यह जो mystery है, यह भी मैं आपको इस वीडियो में ह की solve करवाने वाली हूँ, so make sure आप video को end तक देखें and चानल को subscribe करना बिल्कुल ना भूले, so जैसा मैंने बताया, आज हम बात करेंगे technical SEO की, और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि technical SEO क्यों important है, और technical SEO में क्या क्या तरीके यूज लिए जाते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर technical SEO क्या है, क्या ये SEO का टाइप है, तो देखें, आपने बहुत बार सुना होगा कि SEO के तीन टाइप होते हैं, पहला टाइप on page, दूसरा off page और तीसरा होता है technical, ये आपने बहुत बार सुना होगा, पढ़ा होगा, अगर आप already SEO कहीं से पढ़ कर आए हैं, या फि ज़रूर सुनी होगी, लेकिन मैं क्या मानती हूँ, कि on page और off page SEO के सिर्फ दो ही टाइप होते हैं, और जो technical है, वो on page का एक पार्ट है, एक टाइप है, तो देखिए, मैं इस चीज को प्रूफ करना चाहूंगी, हो सकता आपको लगे कि मैं गलत बोल रही हो, लेकिन देखि वेबसाइट पर, शोशल मीडिया पर, जो भी activities करते हैं, techniques करते हैं, हमारी search engine को optimize करने की, वो सारी चीज़े हम off page में consider करते हैं, तो जो technical चीज़े हैं, यानि मेरी website की जो technical difficulties है, जो technical problems है, technical aspects है, उनको सुधारना, ये क्या होता है technical SEO, तो मैं इसको on page का हिस्सा क्यों नहीं मान तो हली आप किसी भी तरीके से पढ़ें, या यू पढ़ें कि SEO के तीन टाइप से हैं, on page, off page and technical, या फिर जो मैं आपको बताया, off page होता है, on page का ही एक technical part, ये इसको technical part इसलिए बोलते हैं, क्योंकि इसके लिए आपको थोड़ा सा IT फील का knowledge होना चाहिए, तो इसी coding आपको basically ये एक developer के end से काम होता है, लेकिन इसका मदब ये नहीं कि हमारा role इसमें खतम हो जाता है, मैं आपको इस पूरे course में बताऊंगी कि technical SEO कैसे किया जाता है, और technical SEO बहुत ही जादा important है अगर मैं SEO की बात करनी हूं तो, क्योंकि किसी भी website को rank बाद में हम करवाएंगे, पहले हम उसकी better crawling और indexing करवाएंगे, तो उसकी better crawl कर पाएं, गूगल के या किसी भी search engine के crawler अच्छी तरीके से हमारी website को crawl कर पाएं, उसको अच्छी से spider आए और पूरा read करके जाए मेरी website को, और उसी crawling के basis पर जो भी उसने data लिया है, उसको अच्छी तरीके से categorize कर पाएं, यान crawling और indexing के लिए मुझे मेरी website के technical aspects को सुधारना बहुत जादा जरूरी होता है, तो इसलिए मैं कहूंगी कि technical SEO बहुत ही important aspect है अगर मैं SEO की बात करती हूँ, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप non-technical on-page और off-page को पढ़कर ही आप एक अच्छे SEO expert बन गए, अगर आपको एक अ क्या क्या important techniques हैं, जो हम use लेते हैं, वैसे जो technical SEO है इसमें mostly white head techniques ही use की जाती है, black head में हम इतना नहीं जाते हैं, okay, so technical SEO में क्या क्या ऐसे techniques हैं, जो हम use करते हैं, उसकी तरफ देख लेते हैं एक बार, तो सबसे पहले technical SEO में जो चीज़ कंसिडर की जाती है, वो है आपके web page, आ पर आ रहा है, तो उसे एक better experience मिले और उसमें I think speed का बहुत important role होता है, तो उसको कैसे check करते हैं, कैसे उसको सही करते हैं, यह सारी चीज़े हम इस course में सीखेंगे, उसके अलावा अपनी website के HTML को सही करना, जिससे better crawling हो पाए, readable एक structure बनाना अपनी website का, उसी के साथ ही कुछ important tags ह हमारी website में लगाना, जैसे की कुछ important redirects लगाना, 301, 302, 404 redirect लगाना, कि जिससे एक सही lending page पर हमारी website redirect हो पाए, अब यह कैसे करते हैं, कौन सा tag कब लगाते हैं, इसके लिए आपको पूरा course देखना पड़ेगा, यह सारी चीज़े मैं आपको करवाने वाली हो, प्राक्टि बनाना अपनी website को, उसके अलावा अपनी website में duplicate indexing को सही करना, fix करना उसे, और उसके लावा बहुत सारी और भी techniques हैं, जो हम use करेंगे technical SEO में, और सब की एक एक करके मैं detail में बात करूँ कि कैसे आप crawling better कर पाते हैं, उसके लिए हम site maps बनाएंगे, सारी चीज़े हम करेंगे, robot dot txt क्या होता है, यह सारे mysterious words है, जिसमें हो सकता है आपको confusion हो, हो सकता है पहली बार सुन रहे हो, यह सारी चीज़े हैं, हम एक एक करके इस पूरे course में समझेंगे, so make sure आप चैनल को subscribe करके रखें, and the playlist का link जिसमें यह पूरा course आपको मिलेगा, उस playlist का link आपको description box में मिल क्या आपने कभी यह सोचा है कि इतने सारे search engines होने के बावजूत, क्यों Google की monopoly चलती है, यानि Google इतना जादा popular क्यों है, देखिए उसका reason है कि Google पर जब भी हम कुछ भी type करते हैं, वो हमें exactly उससे related searches ही दिखाता है, तो इतने सारे data में, इतने billions of TVs or data में, Google को कैसे बता चलता है, क्या उसके ऐसे measures रहते हैं, क्या उसके benchmark रहते हैं, जिनको वो check करके relevant searches हमारी audience तक पहुँचाता है, तो इसका main reason है Google की बहुती amazing algorithms, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Google की top 5 algorithms, और वो क्या है, कब launch की थी, और कैसे आप उनके recording काम करके अपनी website का SEO boost कर सकते हैं, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, कि आखिर ये algorithms होती गया है, तो जब मैंने आपको search engine की working समझाई थी, कि search engine कैसे काम करता है, तब मैंने आपको बताया था, कि ये जो internet है, इस पर बहुत सारा data पढ करता है, और उसको अपने local server में store कर देता है, फिर उस local server से google का ही indexer उसको different categories में divide करके अपने main server में store कर लेता है, फिस main server पर जब भी user की query आती है, उसके according उसको क्या दिखाया जाता है वो data दिखाया जाता है different different website दिखाई जाती है images दिखाई जाती है videos दिखाई जाती है बहुत सारी चीज़ें दिखाई जाती है ये सारा data जहां दिखाया जाता है उसको बोला जाता है SERP यानी SERP यानी search engine result page यहां पर आपको धेरों चीज़ें दिखती हैं, तो इसकी हम बात कर चुके हैं, लेकिन अब जिस मुद्धे पर मैं बात करने वाली हूँ, algorithms की, उसका काम क्या है, कि indexing होने के बाद जो हमारा data है, उस data को user के query के according, best तरीके से दिखाना कि उसको relevant results मिले, इसके बीच का जो काम होता है, वो Google की algorithms करती है, तो Google की algorithms basically एक complex system है, एक design है, जिसके according, Google अपने user को इतने सारे data में से ढूंड कर relevant results देता है, तो as an SEO expert, हमारा ये काम रहता है, कि हम उन algorithms को समझें, उनके according, हमारी website में changes लाएं, जिससे कि हमारी website higher rank करें, जब भी हमारे business से related, कोई भी query search हो throughout the world wide web, अब बात कर रहे हैं कि कितनी algorithms हैं, देखिए, एक algorithm नहीं है Google की, बहुत सारी algorithms आई हैं, और कई बार तो जब algorithm update होती है, Google कोई change करता है अपनी algorithm को, तो उसमें इतना छोटा change होता है, कि वो एकदम negligible होता है, मतलब आप notice भी नहीं कर पाएंगे, लेकिन कई बार major changes आते हैं, तो यहाँ पर आज की वीडियो में मैं बात करूँगी major changes की, तो सबसे पहले, Google algorithms में number one पे मैं रखती हूँ, Panda को, Panda एक algorithm थी, जो की आई थी 2011 में, 2011 से अगर मैं पहले की बात करूँ, तो websites में क्या होता था, कि इधर उधर से हमने content ले लिया, दूसरी website से copy कर लिया, और basically जिसे हम कहते हैं thin content, thin content का मतलब ऐसा content जिसकी कोई value नहीं होती, तो Google की ये जो algorithm थी, इसने duplicate content and thin content को हटाने के लिए बोला, अगर किसी website पर thin content पढ़ा है, या duplicate content पढ़ा है, या फिर over keyword stuffing की गई है, जवरदस्ती keywords फिल किये गए हैं, repetition of keywords किया गया है, तो ऐसी website को वो down rank करेगा, यानि अच्छी ranking नहीं देगा, और ये सारी चीज़ें, मतलब duplicacy ज़ादा करने पर, या फिर मैं कहूं कि thin content ज़ादा create करने पर, आपकी website को blog भी किया जा सकता है, ये 2011 में update आई थी, और इस update मैं कहूंगी कि SEO की दुनिया में एक blast कर दिया था, क्योंकि इससे पहले जो भी SEO की approaches यूज की चारी थी, उनको बिल्कुल ही change करना पड़ा, अब सवाल आता है कि आप penja algorithm के according सही चलें, इसके लिए आप क्या करेंगे, तो इसके लिए देखिए, ओविसी बात है, duplicate content यूज नहीं करना, quality content लिखवाना है, नए content writer से, so make sure आपकी website पर जो भी content है वो duplicate ना हो, plagorize ना हो, यानि कहीं से भी copied ना हो, तो overall मैं कहूँ, तो quality content पर ध्यान देना होगा आपको इस algorithm के साथ deal करने के लिए, Google की दूसरी important algorithm आई, जिसको हमने बोला penguin, penguin आई थी 2012 में, और 2012 से पहले, और मैं कहूँगी कि 2015 से भी पहले, क्योंकि वैसे तो आई ये 2012 में थी, लेकिन 2015-16 से इसको implement किया गया, और actual में इसके symptoms दिखने लगे, तो 2012 से पहले होता ही था, कि लोग ना बहुत जादा backlinks क्रियेट करते थे, बैक्लिक्स की हम आउफ पेज में बात करेंगे, तो बैक्लिक्स में क्या होता है, कि आप अपनी वेबसाइट के जो लिंक्स हैं, वो दूसरी दूसरी वेबसाइट पर बनाते हैं, तो इससे पहले कि लोग जो हैं, बहुत जादा लिंक्स करते थे, बैक्लिक्स क्रियेट करते थे, लिंक्स पैमिंग होती थी, जो पैंक्विन एल्गरिदम उसने बेसिकली लिंक स्पैमिंग को हटाने के लिए बोला, यानि जो भी वेबसाइट गला तरीके से लिंक्स यूस कर रही है, लि वालिटी बैक्लिंग्स बनाईए, हाई अथोरिटी डोमेंज जो हैं, उन पर बैक्लिंग्स क्रियेट कीजिए, क्योंकि जैसा मैं आने वाली वीडियो में भोलूंगी, कि एक हाई अथोरिटी डोमेंज पर अगर आपका लिंक बना हुआ है, और सौ आपके अननाचरल लिंक् एक शूर कि आप कम भले बैक्लिंग्स बनाएं, लेकिन क्वालिटी बैक्लिंग्स पर फोकुस करें, अब गूगल की तीसरी इंपोर्चन्ट अल्गरिधम आती है, जिसका नाम है हमिंगबर्ड, हमिंगबर्ड आई थी 2013 में और इस अल्गरिधम के कॉर्डिंग की पुट कर रहे हैं, अपने बिजनस से रिलेटेड, हर एक वर्ड में उनका कीवर्ड आ रहा है, यहां पर मतलब कीवर्ड डेंसिटी को बहुत जादा फोकुस किया गया, अब सवाल आता है कि इस अल्गरिधम से आप डील कैसे करेंगे, तो इसके लिए ऑफिसी बात है, इस अल्गरिधम का नाम है, RankBrain. RankBrain आई थी 2015 में, और Google खोदी कई बार कह चुका है, की RankBrain एक बहुत ही इंपोर्टेंट अल्गरिधम है, तो Google ने कहा है, तो वो हमारे लिए भी इंपोर्टेंट है, तो बेसिकली इस अल्गरिधम में, Google का गोल ये था, कि वो अपने यू गूगल हमसे क्या expect करता है, कि आप उसे सच सच बताएं, कि आखिर आपका कॉंटेंट किस बारे में है, अब सवाल आता है, कि रैंक ब्रेन के साथ हम डील कैसे करेंगे, ये सारी चीजें, मतलब Google का गोल क्या है, कि उसे relevant searches user तक पहुँचानी है, तो Google के इस गोल को पूरा क keywords का use हुआ, जिसकी बात हम keyword research के time करेंगे, और जो भी आपकी social media reputation है, वो भी कही ना कहीं related हो आपके content से, और आप क्या कर सकते हैं, कि आप social media reputation को अपनी increase कर सकते हैं, related pages, different different social medias पर बना कर, आप अपनी website को और भी ज़्यादा boost कर सकते हैं, कि हमारे पास related content है, जो कि user intent के according है, तो यह बहुत ही important algorithm है, और इसकी आने वाली videos में भी हम काफी बात करते रहेंगे, अब चलिए, अभी तक जो हमने 4 algorithms की बात की, वो थोड़ी सी पुरानी थी, यानि 2016 से पहले जो आई थी, अब एक recent update भी मैं इसी video में add करना चाहती थी, और वो update है 2021 की, 2021 में एक update आई थी, जिसे हमने बोला, the page experience update, इस update में हुआ ये, कि Google ये focus करने लगा, कि आखिर जब भी मेरा user किसी website पर जा रहा है, उसे कैसा user experience मिल रहा है, तो हम यूँ कहेंगे कि इस update में Google ने बोला कि जिन भी website का user experience अच्छा है, load time जिसमें कम है, stable pages है, या और quality content है, उस page को मैं higher ranking पर इसलिए मैं आपको starting videos में भी बताया था, कि technical SEO एक बहुत important part है, और उसका reason, ये page experience update भी कही ना कहीं है, वैसे Google कई बार ऐसा बोल चुका है, कि page experience को अच्छा कीजिए, जो user experience वो अच्छा हो, smoothly page run हो, page load time कम हो, तो इन सारी चीज़ों को implement कैसे करना, ये सारी हम आने वाली videos मे बात करेंगे, so make sure आप channel को subscribe करके रखें, और ये थी हमारी 5 updates, वैसे तो बहुत सारी algorithms आई है, बहुत सारी updates आई है, मैंने top 5 ली हैं, जो कि मुझे important लगी, और आपको अगर लगता है कि कोई और इससे भी important algorithm Google ने update करी है, तो आप मुझे comment section में बताईए, मैं उसके लिए अ algorithms में से एक है, लेकिन page rank algorithm आखिर है क्या, क्या इसे अभी भी यानि present time में भी apply किया जाता है या नहीं, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे आज की इस एक video में, so जैजा मैंने बताया, आज मैं बात कहने वाली हूँ page rank algorithms की, page rank algorithm Google की मैं कहूंगी सबसे पुरानी algorithm है, और काफी इतना जादा इंपोर्टेंट ये algorithm थी, जैसा कि आपको पता है कि अभी इतनी जादा system ये develop हो चुका है, अगर मैं algorithms की ही बात करूँ, तो इतना जादा system develop हो चुका है कि बहुत सारी algorithms है, हमें नहीं पता किसको follow करना है, तो हम क्या बता है, सबको ही follow करते हैं और उसी according SEO करत हैं, तो अब page rank algorithm 1998 में Google के founder Larry Page ने invent की थी और इसको 1998 में patent करवाया था, अपलाई ये कब से हुई, ये हमें नहीं पता, यानि इसके कोई data नहीं है, लेकिन 2006 में एक Google के ही worker ने बोलता ने, गुप्त सूतरों से पता चला था, कि Google ने जो page rank algorithm है, उसको apply करना बन कर दिया है, ले लेकिन आज भी कई सारे SEO experts, SEO gurus इस चीज़ पर debate करते हैं, कि कुछ कहते हैं, page rank apply होती है अभी भी, कुछ कहते हैं, नहीं होती, इस बात पर भी हम discuss करेंगे, लेकिन उससे पहले जानते हैं, कि आखिर ये page rank algorithm है क्या, वैसे तो अगर मैं आपको इसका actual formula दिखा हूँ, तो आ analytics part में जाते हैं, उनके लिए ये थोड़ा सा detail में उनको जाना पड़ेगा, लेकिन हम SEO की बात कर रहे हैं, तो उस point of view से मैं आपको बहुती simple language में समझाने की कोशिश करूँगी, कि आखिर ये page rank algorithm है क्या, अब जैसे अभी मैंने बात की Larry Page की, तो Larry Page ने जब उन्होंने Google found कि तो उन्होंने सोचा कि कौन से page को ranking देनी चाहिए, कौन सा page first rank पर रहना चाहिए, कौन सा second पर रहना चाहिए, तो उस ranking factor को consider करने के लिए उन्होंने एक system बनाया, जो कि उस website की authority को calculate कर सके, अब वो authority कैसे calculate करें, कैसे पहचाने कि कौन सी website important है, कौन सी नहीं important है, तो उन्हों हमने एक score बनाया, जिसे हम कहते हैं page rank score, अब उसका मतलब क्या था, कि एक website जितने जादा external resources से जुड़ी हुई है, या फिर मैं कहूं कि एक website पर जितने जादा back links हैं, उतनी जादा उसकी authority बढ़ जाएगी, यानि उतनी जादा वो website strong होगी, और उतनी ही अच्छी उसकी ranking हो जब 2000, शुरू ही हुआ था 2001-23 के मैं बात कर रही हूँ, तब बहुत जादा link spamming होने लगी, ऐसे में लोग ऐसी websites बनाते जिनकी high authority वो back links create करके बढ़ा लेते थे, और फिर वो अपनी website पर links post करने के money charge करने लगे, links जो हैं वो sell होने लगे, and काफी जादा, कह सकते हैं, spam बह ये कि अब होता है ना कि हम कुछ trial and error वाली चीज थी, तो उनकी पहली algorithm थी, तो उनोंने ये trial and error किया था, लेकिन इसका actual में outcome निकला नहीं कुछ, बलकि बहुत जादा fraud भड़ चुका था, तो Google ने ऐसा declare करवाया market में कि हम page rank algorithm को follow नहीं करते हैं, और फिर उस टाइम आपको एक idea दिया कि page rank algorithm होती किया है, इसका technical aspect भी हम जान सकते हैं, तो उसके लिए मुझे comment section में बताइए कि क्या आप page rank का technical aspect जानना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप लोग comments करेंगे, तभ ही मैं वो next video लेकर आऊंगी, जहां पर मैं technical तरीके से, या फिर मैं कहूँ mathematical formula लगा अगर म अगर आप SEO के लिए ये video देख रहे हैं, तो आपके लिए बिलकुल भी ज़रूरी नहीं है, वो जो भी analytics में जाते हैं, analytics में जो further study करते हैं, उनके लिए वो चीज़ important है, हमारे SEO के लिए नहीं, अब सवाल आता है, क्या page rank सच में exist करती है आज, तो देखिए, मैं ऐसा कहू है कि page rank algorithm नहीं है, page rank algorithm को modify किया है Google ने, और सिर्फ page rank को ही नहीं, क्योंकि 2000 में क्या था, कि सिर्फ और सिर्फ page rank पर focus किया जाता था, जिस website के जितने ज़्यादा backlinks उसको उतनी अच्छी ranking मिलती थी, लेकिन अभी क्या हुआ है, कि page rank भी कही ना कही एक factor है, लेकिन Google हमें बह बहुत सारी algorithms हैं अगर हम ranking की बात करें तो, ऐसे में बहतरीन आपका content होना चाहिए, आपका technical aspect अच्छा होना चाहिए, और जो भी हम इस पूरे course में बात करेंगे, बहुत सारे factors की, चाहे में content की बात करूँ, चाहे में technical aspect की बात करूँ, जो जो point हम cover करेंगे, उसके साथ मे page rank important है, तो इसी लिए मैं conclude ये करना चाहूंगी कि page rank algorithm exist करती है, लेकिन ये वो algorithm नहीं है, जो की 22-20 साल पहले थी, अब उसको काफी जादा modify किया गया है, तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि backlink बनाके आप expect करेंगे कि आपकी website higher rank पे पहुंच जाएगी, ऐसा नहीं है, अब ही अगर अगर हम back links की भी बात करें तो हमें strong backlinks पे focus करना चाहिए, और तब ही हम ये जो page rank algorithm है, इसके साथ डील कर पाएंगे और हमारी website को top rank पर लेके आपाएंगे dual time एक important factor है, जो कि Google कंसिडर करता है, जब वो आपकी webpage आपकी website को rank करवाता है, और सिर्फ Google ही नहीं हम ये चीज जान चुके हैं, कि Bing भी dual time को एक important ranking factor मानता है तो ये dual time होता क्या है, ये हम समझेंगे आज की इस एक video में, और साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि dual time और bounce rate में क्या difference है and dual time को कैसे हम SEO में use कर सकते हैं, जासा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं dual time की और हम ये already जानते हैं कि Bing इसको एक बहुत ही important factor मांगता है जब भी हम ranking की बात करें और Google भी कही ना कहीं इसे consider करता है क्योंकि जब हमने page experience algorithm की बात की थी जो कि previous video आई ती जिसमें मैंने सारी algorithms आपको बताई थी Google की उस time मैंने आपको बताया था कि page experience की एक user ने कितना अच्छा उसका experience रहा है किसी web page पर, किसी website पर वो बहुत ही जादा important role play करता है ranking के time तो dual time वो time है जो कि एक user या audience आपकी website पर आने के बाद spend करती है आपकी web page पर वापस आने से पहले यानि मैंने कुछ भी type किया, मुझे बहुत सारे results मिले, उस result मैं मैंने एक website खोली और 5 seconds तक मैंने उस website को देखा और मैं वापस आ गई तो dual time कितना हुआ? 5 seconds चीक है? वैसे ही मैं एक दूसरी website पर गई, मैं उस website पर 15 minutes spend किये तो और मैं वापस आ गई, SERP पर यानि SERP पर मैं वापस आ गई, search engine result page पर वापस आ गई, तो मेरा dual time कितना हुआ उस website के लिए 15 minutes अब बात आती है कि bounce rate और dual time किया दोनों एक ही चीज है, bounce rate में भी हम यही जानते हैं कि एक person जब website पर जाता है, तो कितनी दिर में वापस आ जाता है उस website से, वो हमारा होता है bounce rate लेकिन ये दोनों same same तो लगती है, लेकिन दोनों में थोड़ा ये difference है, कि bounce rate से अगर एक person हमारी website पर आया, और उसने 15 minutes तक वो हमारी website पर रहा, और उसने किसी भी link को ना click किया, ना वो किसी दूसरे page पर गया, और वो सीधा वापस आ गया, ये होती हमारी bounce rate तो bounce rate से हमें ये नहीं पता लग पाता, कि user जो है, जो audience है, क्या वो सच में हमारे content से satisfied है, ये बात हमें पता चलती है, dual time से, क्योंकि एक person 10 minute या 15 minute कब हमारे webpage पर spend करेगा, जब उसे सच में कहीं ना कहीं satisfaction मिल रहा है bounce rate में हम सिर्व ये calculate करते हैं, कि वो person भली कितनी भी देर हमारी website पर रहा, लेकिन वो बिना किसी link को click किये, या बिना किसी page पर जाकर वापिस आया है तो ये ही एक difference होता है, कि bounce rate से हमें जादा information नहीं मिल पाती, कि user हमारे satisfied है या नहीं है, dual time से हमें ये पूरी चानकर ही मिल जाती है, क्योंकि एक person 5 second तभी रोकेगा एक website पर जब उसका user experience अच्छा नहीं है user experience ना अच्छा होना कि बहुत सारे कारण हो सकते हैं, या तो आपकी website का page load time बहुत जादा था, या आपकी website पर relevant content नहीं था, इसका मतलब है गलत keywords आपने put किये हैं, या फिर keyword spamming आपने किये हैं, या फिर उस page में ही कुछ ना कुछ error था, इस वज़े से वो user 5 second के अंदर वा content से, तो dual time एक important role play करता है, जब ही मैं SEO की बात करती हूं, क्योंकि हमारे लिए ये समझना बहुत ही जादा जरूरी होता है कि क्या user सच में हमारे content से satisfied है या और हमारे लिए क्या Google के लिए ये चीज जादा important है, तो अगर आप अपनी website पर अच्छी ranking चाहते हैं, अपनी website की, तो आप make sure करें कि आपकी website पर dual time जादा हो, और वो dual time कैसे पड़ेगा, तो उसके लिए भैतरीन content लिखिए, relevant content लिखिए, और उसी के साथ ही page loading पर भी ध्यान दीजिए, जो technical SEO है, उस पर हमें focus करना पड़ेगा, मैं जैसे पैरी वीडियो में मने बोला था, 2022 में सबसे important ची हो, क्योंकि आजकल बहुत सारी algorithm बहुती random changes हुआ है, Google बहुती जल्दी जल्दी changes कर रहा है अपने algorithms में, तो ऐसे में जितना जादा हम अपने content को साफ सुत्रा रखेंगे, जितना जादा relevant रखेंगे, जितनी quality हम अपनी website की web pages की increase कर पाएंगे, उतना ही हमारे लिए फायद बहुत सारे हैं, लेकिन जब real life की बात करें, तो काम कैसे करना है, यह कोई नहीं बताता, और मुझे से लगता है कि आप सभी मेरे साथ agree करेंगे इस बात पर की practical knowledge होना उतनी ही जादा important है, जितना की हमें SEO के basics पता होने चाहिए, तो आज की इस video में, मैं जो practical session है, उसका सब उससे important part, कि जब भी आपके पास SEO project आए, तो उसको शुरू कैसे करना है, यानि सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिर क्या होगा, फिर कैसे हम उसकी planning करेंगे, यह सारी चीज़ें, मैं आपके साथ आज की इस video में discuss करूंगी, और यह जो मैं वीडियो बना रही हूँ, इसका basis म ने हमारी ही agency को लिया है, which is one of the leading digital marketing agency in India, so जो भी practical experience से चीज़े मिली है, मैं उनी के recording आपको यह वाली जो video का content है, वो डिलिवर करने बाली है, so आज की इस video में हम बात करेंगे, कि जब भी आपके पास कोई SEO का project है, तो उसकी क्या outline रहेगी, या फिर मैं कहूं, कि how do you start an SEO project, एक SEO project आप कैसे शुरू कर सकते हैं, और कैसे उसको execute कर सकते हैं, वैसे यह हमारा complete course चल रहा है, जहां पर मैं आपको SEO से related एक-एक चीज सिखाऊंगी, so make sure आप चानल को subscribe करके रखें, and description box से आपको playlist का link मिल जाएगा, जहां पर सारी videos, मतलब डेली दो videos हम आपके लिए लेक कैसे, देखिए, अगर आप किसी company में काम करते हैं, उस company की digital marketing हो सकता है, पूरी आप खुद handle करें, पहला point हो सकता है, दूसरा point यह हो सकता है, कि आप कोई company नहीं, बलकि digital marketing agency आप join करते हैं, तो उस agency में आपको different projects आएंगे, और उन projects पर आपको काम करने के लिए दिया जाए अगर आपको प्राक्टिस के लिए कोई project चाहिए, तो वो भी आपको प्राक्टिस के लिए कोई project चाहिए, तो वो भी आप अपनी dummy website बना कर और अपना काम शुरू कर सकता है, practical experience ले सकते हैं, तो यह कुछ तरीके से आपको project मिल जाएंगे, अब project जब हमारे हाथ में आता ह है, तो सबसे पहले क्या करें, तो जी सबसे पहला आपका जो goal रहेगा, वो रहेगा कि जो भी आपको project मिला है, project मतलब कोई business मिला है, कोई website मिली है, उसके niche को समझना, यह समझना कि वो business किस बारे में है, क्या उस business के goals है, जो आपका client है, यानि उस business का, उस website का owner, वो आप से यानि SEO expert से क्या expect करता है, उसके अलावा target location क्या है, हो सकता है, आपके पास कोई client आए, और कहे कि मुझे एक particular, for example, मैं डेली के example लेती हूँ, वो कहता है कि सिर्फ मुझे डेली के अंदर ही मेरे business को boost कराना या rank करवाना है, एक person आता है, कहता है कि मुझे डेली और मुंबई दो cities, यानि दो बड़ी cities भी हो सकती है, डेली और मुंबई में मुझे target करवाना है, या फिर कोई particular state, for example, राजस्तान की बात करते हैं, तो पूरे राजस्तान में आपको ranking दलानी है, या फिर एक person कहता है कि मुझे all over India में मुझे ranking चाहिए, या फिर एक person कहता है कि मेरी तो vlogging या मेरे ऐसा business है, जो मैं पूरे दुनिया में कहीं भी deliver कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, तो आप क्या करेंगे all over world में क्या करेंगे उसकी ranking को बढ़ाएंगे, business को समझने के साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि अभी जो current position है website की, यानि current ranking क्या है उस website की, उसके लावा अभी current traffic कितना है, क्योंकि आप comparison कैसे करोगे, मान लीजिए आप किसी website पर काम कर रहे हो, उस पर पहले monthly 200 का traffic था, आपने 2000 कर दिया, तो आप कैसे ये चीज़ प्रूव करोगे कि आपने कितने percent growth लाईए, तो आपको initial तोर पे भी यानि SEO project शुरू करने से पहले भी उस website की performance का analysis करन जरूरी होता है, जिससे जब आप एक अच्छी ranking लेकर आजाएं, अच्छे visitors लेकर आजाएं, ज्यादा traffic website पर लेकर आएं, तो आपके पास compare करने के लिए कुछ हो, जब हमें business की complete knowledge हो जाती है, हमें समझ आ जाता है कि वो business किस बारे में है, क्या उस business का OP है, यानि सबसे strong point क क्या है उस business का, और कैसे हम उसके लिए planning कर सकते हैं, और especially SEO में, तो हमारा next point होता है keyword research, कि उस business से related keywords निकालना, इसलिए मैंने बोला targeted location बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि targeted location को ही ध्यान में रखके हम keyword research करेंगे, keyword research कैसे की चाहती है, इसके लिए आगे आपको बहुत सा होने के बाद में, अब देखिए हर company का, हर agency का अलग तरीका होता है, कुछ agencies जो होती है, कुछ गहीं पर आप काम करेंगे, तो हो सकता है, वहाँ पर client से approval के लिए keywords भेजे जाए, तो आप या तो client को भेजेंगे keywords चूज करने के लिए, या फिर, आप client को ऐसा नहीं है, कि हम client से choose करवा सकते हैं, लेकिन बहुत सारी agencies में ये approach follow नहीं की जाती, वहाँ पर, जो SEO expert, SEO executive, SEO manager, वो खुद ही ये काम करता है, खुद ही keyword select करता है, और client को, जो client के लिए best है, वही उसको suggest करता है, तो दूसरा हमारा step हो गया keyword research, जब keyword research हो जाती है, तब हम analysis करते हैं हमारे competitors का, कि मान लीजिए, अगर मेरा एक designing showroom है, और उसकी website में आपके पास लेकर आती हूँ, और मैं बोलती हूँ, इसे rank करवाओ, तो और मैं बोलती हूँ कि Delhi के अंदर ये rank होनी चाहिए, तो Delhi में और ऐसे कौन से designing showrooms हैं, या फिर कौन से ऐसे designers हैं, जो कि हमारे competitors हैं, या फिर जो और बहुत सारे तरीके भी बताने वाली हूँ इसी पूरे course में, so make sure आप चैनल को subscribe करके रखें, and competitive analysis में हम ये जानेंगे कि वो किस तरह से optimize कर रहे हैं हमारी website को, क्या उनका OP है, क्या keywords वो put कर रहे हैं, और basically उनकी approach क्या है, वहां से हम कुछ ideas लेंगे, competitive analysis के बाद हम अपना SEO का process शुरू करेंगे, वैसे तो तरीका ये होता है कि on page और off page दोनों एक ही साथ किये जाते हैं website पर, लेकिन मान लीजे कि अगर आप एक one man army है, यानि एक ही person, solo person है, जो कि उस project को handle कर रहा है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम on page, यानि content optimization पर काम करेंगे, वो create करते रहेंगे, on page में हम क्या करेंगे, technical point हम कौन से cover करेंगे, off page में हम क्या करेंगे, इसके लिए ढेर सारी videos में आपके लिए लेकर आरी हूं, जैसा मैंने promise किया था, एक भी चीज मैं miss नहीं करने वाली हूं, हर एक चीज में आपको बताऊंगी, तो stay tuned with us, on page, off page, technical SEO, यानि अब हम focus करेंगे analytics पर, और उसी के according हमारी आगे की strategy बनाएंगे, यानि basically अब हमारा काम आएगा, कि जो भी हमने ranking हासल की है, उसे maintain करके रखना, और उसे आगे से आगे grow करते रहना, जैसा मैंने हमेशा बताया, कि SEO एक process है, यानि ऐसा नहीं कि एक बार आपने SEO कर दिय और उसको छोड़ दिया हो गया काम, नहीं, SEO continuous process है, तो आप client को भी आप बार बार यहीं बताएंगे, कि SEO एक continuous process है, और अगर आप इस ranking, माल लेजिए first ranking आ गई, लेकिन उस first ranking पर टिके रहना काफी सालों तक, ये हमारा main goal होगा, जब तक हमारी brand नहीं बन जाती, कि लोग सर के लिए काफी सारी videos लाने वाली हूँ, तो यहां पर मैंने आपको एक outline दी है, कि कैसे आप SEO का project शुरू करके, best result दे सकते हैं, अपने client को, अब मैं आने वाली videos में, एक एक चीज जो भी मैंने इस video में discuss करी हैं, वो चीजें, उसके लवा बहुत सारी चीजों पर, बहुत स keyword क्या होता है, और SEO में keyword इतना important क्यों है, और साथ ही मैं आपको इस video में ये भी बताऊंगी कि कैसे आप keywords का use करके, अपने search engines पर अपनी website की ranking को बढ़ा सकते हैं, और साथ ही इस video में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको keyword जो use करने हैं, वो किस तरह से करने हैं, और क्या चीज़ें ध्यान में रखनी हैं, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं keywords के बारे में, तो keyword होता क्या है, देखिए अगर मैं बहुती normal language में आपको समझा हूँ, तो keyword basically वो words या फिर वो phrases होते हैं, कई बार वो आपको content किस बारे में है, या फिर मैं कहूँ, आपके web page पर जो भी information पड़ी है, वो किस बारे में है, एक example लेती हूँ, कि अगर माल लीजे, आपकी website, blogging website है, और उस website पर एक page है, जिसमें आप समझा रहे हैं, कि what is digital marketing, तो digital marketing क्या है, what is digital marketing, digital marketing, marketing, ये सारे क्या हैं, हमारे keywords है, यान ये keywords ये बताएंगे, कि आपका content किस बारे में है, वहीं अगर मैं बात करती हूँ, SEO के perspective से, तो SEO के perspective से, keyword का मतलब थोड़ा सा अलग हो जाता है, कि ये तो हमने समझ लिया, कि audience के लिए keywords का क्या मतलब है, keyword मतलब आपका website, आपके website किस के बारे में है, लेकिन जब हम SEO करते है किसी भी website का, तो keywords basically हमारे लिए वो words हो जाते हैं, जिन पर हम चाहते हैं कि हमारा webpage rank करे, example जैसे मैंने भी digital marketing का लिया, कि अगर digital marketing से related आपका कोई blog लिखा हुआ है किसी webpage पर, तो आप चाहेंगे कि जब भी कोई person उस blog से related, या फिर digital marketing से related, कोई भी keyword type करे, जैसे what is digital marketing, या फि digital marketing, या फिर digital marketing 2022, जब भी कोई ऐसे वो keywords type करे, तो उसे मेरी website top rank पर देखे, तो SEO executive के लिए, या SEO manager के लिए, या अगर आप SEO practice कर रहे हैं, तो आपके लिए keyword का मतलब है, वो words या फिर वो phrases जिन पर आप अपने web pages को, website को rank करवाना जाते हैं, अब सवाल आता है कि SEO करने के लि तो देखिए, I think इसका जवाब में definition में ही दे चुकी हूँ, ये वो words हैं, जिस पर आप चाते हैं कि आपकी website rank करे, तो अगर आपको वो words पता हैं, कि जिन पर आप अपनी website को rank करवाना चाते हैं, तो वो words आप अपने content में put करेंगे, basically Google के crawler को आप बताएंगे, कि ये जो म what is digital marketing type करे, तो मुझे उसे ये वाला page तो दिखाना ही दिखाना है, क्योंकि ये page बिल्कुल relevant है, तो basically relevancy show करने के लिए Google के crawler को, आप क्या करते हैं, अपने keywords put करते हैं, लेकिन अब सवाल आता है, क्या सिर्फ आप Google के लिए ही keywords put करते हैं, तो ऐसा नहीं है, जैसा आपको ब keywords put कर दिए, relevant keywords put कर दिए, तो आपकी website rank कर जाएगी, लेकिन, mainly जो आप keywords का use करते हो SEO में, वो अपने user के लिए करते हो, यानि अपनी audience के लिए करते हो, तो basically जो भी audience, जैसे मान लिजे किसी person ने लिखा, what is digital marketing, तो अगर उसे आपकी website मिलती है, और आपकी website में exactly वही keywords है, जो best salon के बारे में जानना चाता है Delhi में, तो वो क्या करेगा, उस page पर जाएगा, जहां पर उसे ये exact information मिल रही है, तो इसी लिए SEO में keywords को जानना, audience के point of view से भी, और crawlers के भी point of view से, दोनों के लिए ही keywords बहुत ही जादा important role play करते हैं, अब आखरी सवाल का जवाब, कि किस तरहा स SEO में keywords को use किया जाए, बहुत सारी आगे आने वाली videos में मैं आपको बताऊंगी, कैसे आप research करेंगे, कैसे keywords आप pick करेंगे, कैसे उनको apply करेंगे, कहां कहां पुट करेंगे, लेकिन कुछ ऐसी चीजने जो मैं आपको इस video में बताना चाहूंगी, कि सबसे पहले जब भी आने वाली videos में भी बात करूंगी, कि जितने भी आपका content में जितने भी words हैं, उनका सिर्फ 2 या 3% ही आपके keywords होने चाहिए, आप इसको calculate कैसे करेंगे, कैसे measure करेंगे, कैसे कम करेंगे, इसके लिए आने वाली videos में मैं definitely बात करूंगी, और आपको एक एक चीज practically moderate होने के साथ साथ आपको natural भी होना पड़ेगा, कि ऐसा नहीं कि हम randomly keywords कहीं भी put कर रहे हैं, जो भी आपके keywords हो, वो आपके sentence में, किसी topic में, किसी paragraph में, systematic तरीके से आने चाहिए, जैसे कि अगर मैंने digital marketing word use करना है मुझे, तो मैं उसको किसी line में put करूंगी, ना कि मैं randomly कहीं keyword put कर दूंगी, ये keyword stuffing हमें नहीं करनी, बलकि हमें अच्छी तरीके से keyword planning करनी है, और keywords के according ही content लिखना है, अगर आप से कोई पूछता है, कि short tail and long tail keywords क्या होता है, और आप जवाब देते हैं, कि short tail मतलब वो keyword जिसमें 3 से कम words होता है, और long tail मतलब वो keyword जिनमें 3 से जादा keywords होत है, तो इस video को end तक देखना, क्योंकि इस video में मैं आपको actual difference समझाने वाली हूँ, long tail keyword and short tail keyword का, बात करेंगे कि ये दोनों types of keywords हैं क्या, और SEO में आपको use कौन से keywords कितने करने चाहिए, तो आज हम बात करने वाले हैं, short tail keywords and long tail keywords की, तो जैसा मैंने बताया कि normally क्या बोला जाता ह है, कि short tail keywords मतलब वो keyword जिसमें 3 words से कम words है, और long tail मतलब वो keyword जिसमें 3 से जादा keywords है, देखिए, ऐसा नहीं है, मतलब ये actual definition नहीं है, बहुत जगा आपने सुनी होगी, बट ये गलत definition है, short tail keywords मतलब general queries and long tail keywords मतलब more specific queries, अब ये क्या होता है, थोड़ा सा detail में समझता है, सबसे प एक user जब भी कोई एक छोटा keyword type करता है, या फिर मैं कहूं, ऐसा keyword type करता है, जहां पर वो एक general query कर रहा है किसी topic पर, for example, जैसे एक person search करता है shoes, अगर एक person ने Google पर या किसी भी search engine पर shoes सर्च किया है, तो हमें बताए कि उसे shoes से related information चाहिए, लेकिन हम ये नहीं बता पाएंगे कि shoes से भी related उसको क्या information चाहिए, क्या उस person को shoes बनाने सीखने है, या फिर उसे shoes खरीदने है, वो person men है या women, किसके लिए उसको shoes खरीदने है, क्या उसको running shoes खरीदने है, या sports shoes खरीदने है, या boots खरीदने है, हमें नहीं बता, तो मतलब जब भी एक person ऐसी query करता है, जहां पर उसके mind में एक general idea है, एक general topic है, जैसे shoes, तो वो क्या हो गया, एक short tail keyword हो गया, अब इसमें भली वो एक word use करके general query करें, या दो word use करें, या तीन word use करें, या फिर वो 5 words use करें, इससे फर्क नहीं पड़ता, तो जब भी आप से कोई पूचे कि short tail keyword क्या होता है, तो आप क्या जो कि एक general query के लिए किया जाता है, example मैं आपको देज दिया है, अब बात करते हैं long tail keyword की, तो long tail keyword basically तब use किया जाते हैं, जब हमारा user या हमारी audience search engine पर एक ऐसा keyword type करता है, जब उसको कोई specific topic या specific product चाहिए, example, जैसे पहले मैंने shoes का example लिया, लेकिन अगर वही same person type करता है, कि best running shoes for women, ये क्या हो गया, ये एक specific query हो गई, इस query में हमें पता है कि उस person को क्या चाहिए, shoes चाहिए, shoes भी कैसे चाहिए, best चाहिए, और क्या type के चाहिए, running shoes चाहिए, किसके लिए चाहिए, women के लिए चाहिए, तो ये 5-6 चीज़ा हमें clear हो गई, मतलब हमें पता है कि specifically उसक कौन सा प्रेटिक दिखना है तो अगर आपकी वेब साइट पर विमेन के रान어요 और वेस्ट क्वालिटी के हैं तो आपका पेज उसके लिए है लेकल मान लीजेए आपकी वेब साइट पर women के लिए shoes ही नहीं, आप सिर्फ men में ही deal करते हैं, तो उस query के लिए आपका web page irrelevant हो गया, ना आप चाहेंगे कि Google उसको rank करें, ना Google rank करवाएगा, तो इसी लिए बार-बार में एक ही चीज कहती हूँ, कि जो भी आपका content है, वो keyword से relevant होना चाहिए, तो I hope एक थोटा सा idea आपका clear हुआ होगा, कि short tail और long tail keywords होते क्या है, तो कभी भी कोई इनका difference पूछे, तो सिर्फ ऐसा मत बोलना कि तीन से कम words वाला, ये example नहीं देना है हमें, So I hope थोटा सा idea clear हुआ होगा, अब चलिए बात कर लेते हैं, कि जब हम SEO practice कर रहे हैं, तो हम कैसे keywords यूज करें, हम long tail keywords पर जाएं, या फिर हम short tail keywords पुट करें, तो देखिए, ऐसे में मैं आपको सिर्फ ये जवाब देना चाहूंगी, सारी चीज़ें depend करती हैं, कि आपके keyword का competition कैसा है, आपके keyword की volume कैसी है, तो देखिए, इसके लिए मैं आपको ये कहना चाहूंगी, कि कौन सा keyword select करना है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हम consider करेंगे, उसके लिए आगे मैं बहुत सारी वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगी, कि कैसे perfect keyword आपको select करना है, उसमें volume भी consider होगी, उसमें competition भी consider होगा, और भी बहुत सारी चीज़ें हम consider करेंगे, तो short tail आपको लेना है, या long tail लेना है, ये totally depend करेगा आपके product, service पर, आपके competition पर, आपके volume पर, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, कि जो भी short tail keywords होते हैं, उन पर competition बहुत ज़ादा होता है, और उसका reason यही है, कि जैसे मैंने example लिया shoes का, तो shoes में बहुत सारी variety आजाएगी, shoes में women shoes भी आजाएगा, men shoes भी आजाएगा, football shoes भी आजाएगा, यहाँ पर running shoes भी आजाएगा, sports shoes भी आजाएगे, मतलब thousands of varieties आजाएगे, तो definitely competition जाएगा, लेकिन long tail में competition कम हो जाता है, इसलिए कुछ products के लिए, कुछ sites के लिए, आप long tail यूज करेंगे, कुछ map short tail यूज करेंगे, इसके लिए मैं next videos लेकर आऊँगी, जहाँ पर मैं आपको complete practical approach के साथ, मैं आपको selection of keywords and research of keywords हम सीखेंगे, नविगेशनल keyword, क्या होता है नविगेशनल keyword, ये जानेंगे हम आज की इस वीडियो में, और साथ ही मैं आपको एक case study भी बताऊंगी, क्योंकि बहुत सारे comments थे, कि practical भी हमें कुछ सिखाईए, तो आज मैं आपके साथ एक case study share करूँगी, जो कि navigational keywords से related है, उस case study के साथ मैं आपके साथ ये भी share करूँगी, कि क्या आपको अपने website पर navigational keywords यूज़ करने चाहिए, या फिर नहीं करने चाहिए, और करेंगे भी अगर आप उनका use, तो किस तरहा से आप कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, वीडियो को end तक देखना, क्योंकि बहुत ही interesting, मैं आपको एक case study बताऊंगी, तो आज हम बात करेंगे navigational keyword, पहले तो word पर बात करते हैं, कि navigation का मतलब क्या होता है, navigational मतलब ऐसी कोई चीज, जिसकी एक direction है, जिसकी कोई दिशा है, ठीक है, तो navigational keyword क्या हुआ, कि ऐसा keyword जिसकी direction fix है, यानि कोई person type करता है, कि shoes for men Amazon, अब ये जो एक keyword है, ये क्या direct कर रहा है, सबसे चाहिए Amazon की, तो जब हमारे user का intent fixed हो, कि उसे एक fixed website पर navigate होना है, उसकी direction fix है, और ऐसा कुछ वो अपनी keyword में type कर रहा है, जैसे मानने अभी अब example दिया, कि choose for men Amazon, तो हमें पता है कि वो person कहां जाना जाता है Amazon की website पर, तो Google भी उसे क्या दिखाएगा, सबसे पहले Amazon की ही site दिखाएगा, तो basically ऐसे keyword जहाँ पर हमारे user का, audience का जो intention होता है, वो किसी particular website पर जाने के लिए होता है, उन keywords को हम बोलते हैं, navigational keywords, navigational keywords बहुत ही important role play करते हैं SEO में, लेकिन बहुत सारे लोग इस पर बात नहीं करते हैं, कि हम कैसे, मतलब strategy कैसे plan करें, navigational keywords भी हमारे काम के हैं, देखिए काम के हैं, तभी तो हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, तो इसके लिए मैं आपको एक case study दिखाऊंगी, जहांपर navigational keyword को बहुत ही कह सकते हैं, बहुत ही बहतरीन तरीके से यूज किया गया है, और बिल्कुल भी मैं black hat SEO की बात नहीं कर रही हूं, किस तरह से आप एक white hat SEO करते हुए भी navigational keyword का यूज कर सकते हैं, तो चलिए फिर case study देखते हैं, अब देखिए, जैसे मैंने यहां पर एक keyword टाइप किया, नहरू mountaineering institute, अब नहरू institute और mountaineering NIM, यह government का institute है, और यह institute mountaineering कराता है, अब mountaineering जब यह कराता है, तो इन में इतनी ज़्यादा यहां पर रश रहता है, अब मुझे पता है, अगर मुझे next month अगर mountaineering के लिए जाना है, अब 3 साल पहले किसको पता होगा है, कि मुझे 3 साल बाद mountaineering पर जाना है, तो मुझे जैसे मान लीजे next month जाना है, तो आज मैं क्या करूँगी, booking के लिए मतला मैं search करूँगी, तो अब मुझे पता है, यहां तो जगा मिलनी नहीं, मैं इसको उपन करूँगी, fully booked आएगा 3-3 साल के लिए, लेकिन एक person को अगर करनी है mountaineering, तो scroll down तो करेगा, अब देखिए, जैसे ये बात मुझे पता है, कि mountaineering का ये जो institute है, यहां पर 3-3 साल की booking चलती है, यानि जगा नहीं मिलती है, इनके slot होते हैं, जो जल्दी से fill हो जाते हैं, तो ये बात जब मुझे पता है, तो ये बात जो private mountaineering institutes होंगे, उनको भी पता होगी, मतलब अगर किसी का mountaineering का private business है, उसे भी ये बात पता होगी, कि अगर कोई भी person, नहरू mountaineering institute सर्च करेगा, तो उसे result, obviously NIM पहले ही मिलेगा, लेकिन ऐसे में क्या होगा, वो person बिल्कुल निराश हो जाएगा, कि भाई, जगा ही नहीं है याँ पर तो, तो उस मौके का फायदा उठा सकते हैं हम, कैसे, scroll down कीजिए, ये देखिए, आप देखेंगे कि यहाँ तक तो NIM की भी बात आ रही है, Facebook आ गया है, Instagram आ गया, लेकिन उसके बाद में ये एक institute है, जिसना नाम है, जवाहर Institute of Mountaineering, जवाहर Institute of Mountaineering, इस keyword पर rank कर रहा है, जबकि ये keyword कैसा है, नेविगेशनल है, keyword नेविगेशनल है, तो ये keyword कैसे पुट कर रहा है, तो देखिए, इन्होंने अपने content में ये चीज डाली हुई है, कैसे डाली हुई है, थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, क्योंकि काफी इंट्रेसिंग ये चीज है, देखो, जवाहर Institute of Mountaineering, विंटर स्कोर्स, ये एक प्राइविट और्गनाइजेशन है, ठीक है, इसको लीड कॉन कर रहा है, इस person, चीक है, अब इस person का, जब मैं ये वाला about page है, देख सकते हैं, आप इसमें profile की बात हो रही है, इस person के profile, और ये वाला page जो है, रांग कर रहा है, NIM keyword पर, चीक है, अब आप यहाँ पर देखेंगे, इनके content ध्यान से पढ़िएगा, कि he was principal, इनके बारे में चीजन लिखे हुई हैं, and he was principal of Nehru Institute of Mountaineering, उत्राकाशी for four years, तो ये person कहीं ना कहीं involved था, Nehru Institute of Mountaineering में, और उन लोगों ने, मतब ये जो है न, जवार इंस्टीटों पहल गाम, इस organization ने क्या किया है, Nehru Institute of Mountaineering को अपने content में यूज किया है, ये keyword कैसा था, नेविगेशनल था, लेकिन इसको इन्होंने यूज किया है, और उसका कारण क्या है, कि उन्हें पता है, कि already seats full हो जाएंगी, seats full हो जाएंगी, तो लोग next option की तलाश करेंगे, तो next में उन्हें हमारी website दिखे, इसके लिए हमने क्या किया, अपने content में, नेविगेशनल keyword को यूज किया, लेकिन आप एक चीज देखेंगे, तो इन्होंने बिल्कुल सही तरीका अजमाया है, इन्होंने कुछ भी blackhead नहीं किया है, जबर्दस्ती keyword stuffing नहीं किया है, इन्होंने क्या किया है, सही तरीके से sentence में, एकदम content को प्लान करके, इन्होंने यस word का यूज किया है, तो इसी लिए नेविगेशनल keyword का नालिसस करना ज़रूरी है, आप देखिए अपने competitors की जो sites है, उन पर कोई ऐसा keyword जा रहा है, कहीं shortage है, कुछ तो उसका फाइदा हम उठा लें, जैसे कि आभी हमने इस case study में देखा, I hope इस case study को सुनकर और ये वीडियो देखकर आपको ज़रूर मज़ा आया होगा, और इसी तरह से support करते रहिए, वीडियो अच्छे लगी हो तो like करना और comments करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, चानल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे एक भी वीडियो मिसना हो, Transactional Keywords and Commercial Keywords, आज की इस वीडियो में हम इन दो टाइपस of Keywords की बात करेंगे, और कैसे हम Transactional और Commercial Keywords को SEO के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर मैं कहूँ कि क्या हमें ये Keywords का यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़े हम आज की इस वीडियो में जानेंगे, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, तो जैसा मैंने बताया, आज हम Keyword के दो important types, Transactional and Commercial Keywords की बात करने वाले हैं, मैं already बात कर चुकी हूँ Navigational Keywords की, तो basically ये जो भी Keywords के हम बात कर रहे हैं ये Intent के basis पर Keywords है, Intent का मतलब होता है Thought, कि हमारी Audience, हमारा User, क्या सोच है उस Query को करने के पीछे, इसके basis पर हम इनको different categories में बाट रहे हैं, Navigational, Navigational में हमारी Audience को पता था, कि उसे एक Particular Page पर जाना है, Particular Website पर जाना है, तो उसने क्या टाइप किया, Navigational Keyword टाइप किया, अगर आप और भी जादा information चाहते है, Navigational Keyword के बारे में, तो Description Box में आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर हमारे Complete SEO Coach चल रहा है, वहाँ से आप Navigational Keyword वाला वीडियो देख सकते हैं, मैंने आपको Complete Information बताईए, सादी कुछ Important Tricks भी बताईएं उस वीडियो में, तो आज की इस वीडियो में हम Intent की बात कर रहे हैं, Intent के basis पर दो और Categories में डिवाइड किया गया है, एक है Transactional Keyword, एक है Commercial Keyword, सबसे पहले बात करते हैं Commercial Keyword की, फिर हम बात करेंगे Transactional की, तो Commercial Keyword, जैसा नाम से ही पता चल रहा है, ये Related है Commerce से, यानि Business से, तो जब भी एक Person कुछ ऐसे Keywords टाइप कर रहा है, जिससे हमें ये साफ पता चल रहा है, जिससे हमें ये ज़लक रहा है, कि उस Audience का जो Intent है, उस Audience का जो Thought है, वो किस बारे में है, वो Commerce Related है, यानि वो कुछ ना कुछ खरीदारी करने के बारे में सोच रहा है, या किसी ऐसी चीज़ को ढूण रहा है, जो उसे खरीदनी है, देखें इसी चीज़ का मैं एक एक एक्जामपल लेना चाहूंगी, कि मान लीजे कोई person है, और person टाइप करता है, Shoes for Men, Online, अगर वो ये चीज़ टाइप कर रहा है, ये keyword टाइप कर रहा है, तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, कि एक ऐसा user query कर रहा है, जिसे क्या चाहिएं, एक men के लिए, यानि एक आदमी के लिए, shoes चाहिएं, जूते चाहिएं, और online site से, तो ऐसे में अगर हमारी e-commerce website है, या फिर हमारे web pages पर, ऐसी को information पड़ी है, जो की shoes से related है, या कोई product ऐसा पड़ा है, जो की related है इस query से, तो हम चाहिएंगे, कि उस person को ये हमारा page, हमारी website देखे, बिल्कुल चाहिएंगे, इसी लिए हम कई सारे commercial keywords को भी, अपने focus keywords में add करते हैं, आगे जब मैं आपको keyword research की practical exercises कराऊंगी, तब आपको ये समझ में आएगा, कि commercial keywords को भी हम consider करते हैं, तो यहाँ पर मैंने एक example दिया है, उसी तरीके से, अगर एक person कुछ ढून रहा है, कोई product खरीदना चाहता है, किसी product की तलाश कर रहा है, उसका mindset है कुछ खरीदने का, तो हमें पता है, कि वो एक commercial keyword है, और उसे हम use करके, अगर वो हमारे नीश से related है, हमारे product service से related है, तो हम उसका फायदा उठा सकते हैं, उस keyword को हम focus करके, अपना SEO कर सकते हैं, अब बारी आती है, transactional keyword की, कि transactional keyword क्या है, बहुत सारे लोग इसमें confused होते हैं, कि transactional commercial almost same है, देखिए commercial में एक person कुछ खरीदना चाहता है, वो shoes खरीदना चाहता है, लेकिन उसे नहीं पता, कि कौन सा shoes खरीदना है, कौन से brand का खरीदना है, और कहां से खरीदना है, अभी मतलब वो person सिर्फ पर सिर्फ रिसर्च कर रहा है, तो वो commercial keyword हो गया, लेकिन अगर एक person सच में खरीदना चाहता है, उसका intention है, कि उसे एक shoe खरीदना है, अभी के अभी इसी search में, तो वो type करेगा transactional keyword, example लेती हूँ, जैसे अगर एक person type करता है, by Nike shoes online, अगर एक person ने ये keyword type किया है, तो इससे हमें कहीं न कहीं उसका intention पता चल रहा है, कि वो person अभी के अभी Nike के shoes खरीदना चाहता है, तो ये मतलब वो एक transaction करना चाहता है, तो ऐसे में जो हमारा direct product है, हम उसे show करेंगे ना कि हमारी website, देखिए ध्यान से समझेगा, दोनों में, अब मैं आपको थोड़ा से difference बताती है, क्यों दोनों में difference क्या है, commercial keyword में हमारी audience कुछ खरीदना चाहती है, लेकिन उसे नहीं पता क्या चीज है वो, वो research कर रहा है, हमें नहीं पता वो person कब खरीदेगा, लेकिन वो एक ऐसा person है, जो कि हमारा buyer बन सकता है, हमारा client, हमारा customer बन सकता है, लेकिन transactional keyword में उस person को पता है, उसे क्या खरीदना है, और उसे कब खरीदना है, यानि अभी क्या भी खरीदना है, तो transactional keywords को कहते हैं पहचानेंगे, तो mostly इसमें buy word, order word, ये सारी book word, ये सारे words added होते हैं, अब इनका use कैसे करना है, तो देखिए, commercial keyword में हम target करेंगे, हमारे वो वाले pages, जहाँ पर categories हैं, जैसे कि अगर एक person ने type किया है, men's shoes online, तो जो men's shoes वाले pages हैं, जहाँ पर सारे के सारे men's shoes पड़े हैं, हम उसको rank करवाएंगे, लेकिन अगर एक person search करता है, buy Nike shoes online, तो उस time हम वो वाला page rank करवाएंगे, जहाँ पर Nike का shoes पड़ा है, और जहाँ से वो directly अपना transaction complete कर सकता है, यानि उस product को हरी सकता है, बहुती major difference नहीं है, लेकिन difference है, और उस difference को समझ कर ही, आप अपनी keyword research को और भी बहतर बना सकते हैं, तो ये था हमारे एक example keyword research का, बाकि जब मैं keyword research को practical आपको दिखाऊंगी करके, projects आपकी सामने रखूंगी, तब आपको बेटर तरीके से ये चीज़ practical application आप समझ पाएंगे, कि किस तरह से transactional keyword, commercial keyword, navigational keyword हमारे लिए important है, और कैसे हम इनको use करेंगे, जब भी हमें किसी भी चीज़ के बारे में information यानि जानकारी चाहिए होती है, तो हम जाते हैं Google पर, तो जब भी हम किसी चीज़ के बारे में जानकारी लेने के लिए, यानि information लेने के लिए, जो keywords हम वहाँ पर type करते हैं, उन keywords को बोला जाता है informational keywords, तो as an SEO expert, आप किस तरह से informational keywords को use करेंगे, और अगर आप एक blogger है, तो कैसे informational keywords, बाकी सारे जो हमने types of keywords पढ़े हैं, जैसे transactional, commercial, navigational, इनसे कैसे अलग है, ये भी हम जानेंगे आज की इसी एक विडियो में, तो आज बात हो रही है informational keywords की, जैसा की नाम से ही पता चलता है, ये वो keywords हैं जो की कोई information लेने के लिए, कोई जानकारी लेने के लिए, किसी चीज़ के बारे में एक general query करने के लिए पूछे जाते हैं, इससे पहले हम other types of keywords भी समझ चुके हैं, जहां पर हमने transactional keywords, commercial keywords, navigational keywords की बात की थी, और ये भी हमने समझाता है कि कैसे हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं, तो अगर आपने वो विडियो नहीं देखी है, तो description box से आपको playlist का link मिल जाएगा, जहां से जाकर आप complete SEO की विडियो देख सकते हैं, तो make sure कि एक भी विडियो आप मिस ना करें, क्योंकि हर एक विडियो में मैंने आपको कोई ना कोई ऐसी information दी है, जो कि आपके लिए बहुत ही जादा useful हो सकती है, अब सवाल आता है कि आखिर हम पहचाने कैसे हैं, कि ये keyword हमारा informational keyword है, ये हमारा informational keyword नहीं है, तो देखिए वैसे तो इसका simple सा जैसे logical तरीका है, आपको audience के intention को समझना पड़ेगा, audience के thought को समझना पड़ेगा, कि जब भी एक person इस तरह का keyword टाइप कर रहा है, जरूरी है, वैसे मैं आपको कुछ हिंट देती हूँ, कि ऐसे keywords मैं mostly questions पूछे जाते हैं, for example, what is the height of Mount Everest, तो simply मुझे पता चल रहा है कि audience क्या पूछ रही है, को information मांग रही है, वो Mount Everest की height पूछ रहे हैं, same with अगर कोई person बोल रहा है कि how to cook biryani, तो वो person क्या मांग रहा है, query मांग रहा है, एक information मांग रहा है कि बिर्यानी कैसे बनाई जाए, ये आप मुझे बताइए, अगर आप एक blogger हैं, तो आपके लिए काम करेंगे informational keywords, अपने नीच से related informational keywords आपको search करने हैं, आप इन informational keywords का use करके, different different topics भी decide कर सकते हैं, कि इस topic पर आपको blog बनाना चाहिए, या फिर recipe blogs जो होते हैं, तो आप recipe भी decide कर सकते हैं, कि क्या चीज़ लोग जादा सर्च कर रहे हैं, मुझे उसी topic पर blog लिखना चाहिए, तो blogging के लिए बहुत ही जादा important होते हैं, informational keywords, और साथ ही जो commercial website हैं, या फिर जो कोई service प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके लिए मैं ये तो नहीं कहूंगी, कि informational keywords important हैं, क्योंकि वहाँ पर हमें audience का intention, नहीं पता चल रहा कि वो और कोई real action लेने वाले हैं या नहीं, यानि कहने का मतलब है कि वो कोई transaction करना चाहते हैं या नहीं, जैसे कि अगर एक person ने type किया कि what is the price of Ferrari, तो हम ये नहीं उम्मीद कर सकते कि वो person सच में Ferrari लेना चाहता है, या Ferrari खरीदना चाहता है, हम सिर्फ ये बोल सकते हैं कि उस person को Ferrari की price जाननी है, यानि कहीं न कहीं एक informational keyword है, लेकिन ये भी कहना गलत होगा कि अगर हम एक commercial website है, हमारी कोई service है, कोई product है हमारी website पर, तो हम informational keywords का use नहीं करेंगे, ये मैं बिल्कुल नहीं कह रही हूँ, एक तरीके के साथ में हम इनका use करेंगे, लेकिन हम पहले focus करेंगे transactional और commercial से, जहां से हमारी audience का जो intention है, वो काफी clear है कि उनको कोई चीज खरीदनी है, rather than हम risk नहीं लेंगे informational पर, लेकिन अगर मान लीजिए कोई ऐसा topic है, जिस पर आपको keywords मिली नहीं रहे हैं, transactional, commercial बहुत ही कम keywords हैं, ऐसे में हम informational keywords को भी consider करेंगे, next videos में जब मैं आपको practical implications सिखाऊंगी, कि कैसे keywords आपको choose करने हैं, कौन सा keyword क्यों choose करना चाहिए, कौन सा commercial है, कौन सा transitional है, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जो हम इन initial videos में सीख रहे हैं, आपके लिए एक चोटा सा टास्क है, कि आप मुझे comment section में एक informational keyword का example बताएंगे, I'll be waiting, बिल्कुल इसी तरह से treat करो इन videos को, जैसे कि आप real, actual कोई class ले रहे हो, क्योंकि अगर आप हमारे साथ-साथ में ही practice करते जाएंगे, तो आपकी practice और भी अच्छी होगी, आपकी तैयारी और भी अच्छी होगी, so make sure कि आप comment section मुझे बताएं, कोई भी एक informational keyword, latent semantic index keywords, यानि LSI keywords, ये नाम सुनने में जितना difficult लग रहा है, उतनी ही आसानी से, हम आज की इस वीडियो में समझने वाले हैं, कि LSI keywords क्या होते हैं, क्यों आपको LSI keywords यूज करने चाहिए, अपने keyword research के दोरान, और basically LSI keywords किस तरह से, हमारे SEO को और भी जादा बहतर बनाने में, हमारी help करते हैं, ये सारी बातें करेंगे हम आज की इस एक वीडियो में, सो जैसा मैं पहले भी algorithms की बात कर चुकी हूँ Google की, वहाँ पर मैंने जब rank brain algorithm की बात की थी, तो मैंने आपको बताया था कि rank brain algorithm जो 2015 में आई थी, वहाँ पर जो हमारा user है, हमारी audience है, उसके search करने के intent पर focus किया गया, यानि actual में ये देखा गया कि कोई person, अगर कोई भी keyword type कर रहा है, तो उसका actual intention क्या है उस keyword को search करने का, जैसे मैं एक example लेती हूँ Apple का, अगर कोई मेरा user Apple type करता है अपने search box में, तो उसे Apple fruits की भी detail दिख सकती है, और Apple company से related भी web pages information दिख सकती है, लेकिन Google को ये पता कैसे चले कि ये person जो है, किस intention के साथ में search कर रहा है, तो Google को ये समझना पड़ा कि basically मेरा जो user है, मेरा जो audience है, वो किस intention के साथ में किसी keyword को search कर रहा है, जब Google ने ये समझना शुरू किया, तो Google ने हमारे लिए, यानि SEO experts के लिए भी एक काम बढ़ा दिया, कि अब हमें हमारे audience के search करने के intention पर भी focus करना है, यानि अब हमें हमारे एक main keyword पर तो focus करना ही है, साथ ही हमें ऐसे keywords पर भी focus करना है, जो कि हमारे main keywords से related है, तो LSI keyword का सबसे पहले word meaning समझ लेते हैं, LSI keywords का मतलब होता है latent semantic index, latent का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो की छुपी हुई है, यानि hidden है या फिर मैं कहूँ clear नहीं है जो, semantic का मतलब होता है meaning और indexing related है हमारी Google के indexing वाले पार्ट से, so latent semantic यानि ऐसे keyword जिनका meaning unclear है, छुपा हुआ है, मतलब हमें जिसका meaning नहीं पता है, तो ऐसे keyword जो की हमारे main keyword से related है, अब भली मैं synonyms की बात करूँ, या फिर मैं और related terms की बात करूँ, वो सभी के सभी LSI keywords कहे जाएंगे, example जैसे मैं ले लेती हूँ, अगर मान लीजिए मेरा काम है digital marketing training का, तो digital marketing training मेरा main keyword हो गया, और digital marketing course, internet marketing, SEO, SMO, ये सारे जो keywords है, ये मेरे main keywords यानि digital marketing training से related है, तो अगर मैं चाहती हूँ कि Google मेरे page यानि जो digital marketing training से related है, उसे first rank पर रखे या फिर अच्छी ranking दे, तो मुझे LSI keywords पर भी focus करना पड़ेगा, और उसका reason यही है, क्योंकि Google भी अपने audience के LSI को समझने की कोशिश कर रहा है, और जैजा मैंने बताया, LSI में हमारे synonyms भी आएंगे, categories वाले भी हमारे words आएंगे, जिस digital marketing के SEO, SMO, paid ads, ये हमारे कुछ categories हो जाएंगी, और उसके अलावा और भी अगर कोई related words हैं, तो वो भी हमारे LSI में count होंगे, अब चलिए बात करते हैं, कि आखिर ये LSI keywords आपको मिलेंगे कहां, यानि आप कैसे पता लगाएंगे, कि आपका जो main keyword है, यानि आपका जो niche word है, उससे related और कौन-कौन से words बन सकते हैं, तो देखिए इसके लिए जो सबसे number one tool है, वो है खुद Google, यानि खुद Google के surf से, आप कई सारे आपको ideas ऐसे मिल जाएंगे, जब भी आप Google पर कोई भी query type करते हैं, तो Google का जो surf है, यानि search engine result page, उसके सबसे नीचे, उसके सबसे नीचे, आपको blue color में कुछ words दिखाई देते हैं, वो हमारे LSI keywords होंगे, वो हमारी एक category हो जाएगी LSI keywords की, उसके अलावा कई सारे free और paid tools है, जैसे की keywords.io, LSI graph, इस तरह के कुछ tools की help हम लेने वाले हैं, जब हम keyword research practically करेंगे, तो उस time मैं आपको complete information, complete tutorial इन सारे tools का बताऊंगी, and I hope कि आज आपको थोड़ा बहुत एक idea मिला होगा, कि LSI keywords क्या होते हैं, LSI keywords को consider करना, choose करना, keyword research के दौरान, उनको consider करना बहुत ही जादा important होता है, क्योंकि जो चीज Google के लिए important है, अपनी audience के matter में, वो चीज हमारे लिए भी important है, क्योंकि ultimately हमें क्या करना है, Google से होते हुए, search engine से होते हुए, हमें अपनी audience तक पहुँचना है, तो इसलिए जो चीज search engine के लिए important है, वो हमारे लिए भी important हो जाती है, तो इसलिए 2015 से हम LSI keywords पर बहुत ज़ादा focus करना है, आज के time भी मैं बात करूँ, तो कई सारे लोग ऐसा हो बोलते हैं कि LSI keywords सिर्फ एक myth है, ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन practically सोचा जाए, logically सोचा जाए, तो LSI keywords बहुत ही important role play करते हैं SEO में. क्या keyword research करते टाइम, हमें plural और singular keywords को अलग-अलग consider करना चाहिए, या फिर दोनों को एक ही keyword मानना चाहिए, मान लीजिए, अगर मैं किसी school की website के लिए SEO कर रही हूँ, तो school और schools, क्या दोनों को मुझे same consider करना चाहिए, या फिर अलग-अलग, ये जो confusion है, ये आपका मैं दूर करने वाली हूँ, आज की इस एक video में, तो video को एन तक देना, क्योंकि बहुत ही important चीज में आपको बताने वाली हूँ, आज की इस video में, जैसा मैंने बताया, हम बात करने वाले हैं, plural और singular keywords के बारे में, जिनको English grammar का थोड़ा सा knowledge नहीं है, उन्हें मैं बता दूँ, कि singular का मतलब होता है, एक वाचन, यानि ऐसी कोई चीज जो की single है, जैसे की school, course, question, ये एक है, वहीं अगर मैं एक से जादा चीजों की combinedly बात करती हूँ, यानि बहु अचन जिसे हम हिंदी में कहते हैं, जैसे school, courses, questions, ये हमारे plural words हो जाएंगे, तो अब keyword research के time, हम plural, या फिर singular keywords को same consider करें, या फिर दोनों पर research करना हमें ज़रूरी है, इसका जवाब है, एक काम करते हैं, मैं आपको direct जवाब नहीं देती, मैं आपको proof देती हूँ, फिर आप अपने according decision लीजेगा, तो चलिए इसके लिए Google पर चलते हैं, जैसे कि अभी मैंने incognito mode में Google open कर लिया है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको एक exercise करके दिखवाने वाली हूँ, कि सच में singular, plural, keywords, अलग-अलग हमें इसको consider करना चाहिए, या फिर ये दोनों same ही होते हैं, कि भली आप apple type करो, apples type करो, दोनों same ही keyword हम consider करेंगे, देखिए, मैं हमेशा अपने students को कहती हूँ, कि उस चीज से कभी भी convince मत होईएगा, भली मैं क्यों ना कह रही हूँ, जब तक आप उस चीज से convince नहीं है, आपके logic हिसाब से वो चीज आपको ठीक नहीं लग रही, तो इसी लिए इस question का जवाब, क्योंकि इस disputed एक question है, कि singular, plural words अलग-अलग होते हैं, या सेम होते हैं, जब भी हम SEO में keyword research की बात करते हैं, तो मैं आपको प्रूफ दिखाने वाली हूँ, तो देखिए, यहां पर यह incognito mode में, मैंने Google open कर लिया है, जिससे मेरी सर्च इस्ट्री है, उससे कुछ भी inspired ना हो, तो मैं आपर simple से मेरे 2-4 मैं exercise करने वाली हूँ, जिससे आपको अपने आपी, जो ही मैंने question पूछा है, कि singular, plural, keywords के बारे में, यह अपने आपी आपको doubt solve हो जाएगा, चीक है, तो मैं आपर एक simple सा keyword type कर रही हूँ, जैसे water source, जैसे water source मैंने टाइप किया, तो देखे मुझे क्या result मिलते हैं, मुझे सबसे पहले जो website मिली, that is EPA.gov, जैसे EPA.gov, यह यहाँ पर मुझे इसकी information मिल गई, पहली website पर ध्यान गौर कीजेगा, क्योंकि अभी मैं इसका comparison भी करूँगे, तो EPA.gov मेरे को पहली website देखी, दूसरी देखी मुझे CDC.gov, उसके बाद कुछ videos आ गई, और फिर मेरा Google My Business यानि local SEO आ गया, और फिर से वापे से EPA, चीक है, तो दो बस website याद कर लीजे थोड़ा से दिमाग में, EPA.gov and CDC.gov, तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक S चेंज करने से website की ranking चेंज हुई, चीक है, definitely, तो ये एक proof मैंने आपको दिया, उसके अलावा एक और example ले लेते हैं, चीक है, जैसे कि मैं एक simple सा keyword टाइप करती हूँ, जैसे interview question, मैंने simple सा type कें interview question, तो देखिए हम मुझे क्या मिला है, The Muse पहली website में ली है, उसके बाद में अगर मैं देखूंगी, तो INC और तीसरी जो मेरी website है, वो है, Novo Resume है, ठीक है, याद रखिएगा थोड़ा सा, The Muse, INC, Novo Resume है, ठीक है, अब अगर मैं question के जगा, सिर्फ और सिर्फ questions कर देती हूँ, तो आप देखिए, अब मेरी पहली website हो गई, monster.com, दूसरी मेरी website होगी, The Muse, यानि जो website, first पर आ रही थी, पहले ranking question में, वो questions में second number पर चली गई, ठीक है, अभी जैसे monster.com, questions में number one पर आई, आप इसी question में देखेंगे, तो monster.com कहा है, monster.com ये देखिए, fifth number पर है, चीक है, और एक सिर्फ S लगाने से, जो monster.com है, वो number one पर चली गई, चीक है, तो आपने यहाँ पर थोड़ा सा idea लिया आपने, कि एक सिर्फ S चेंज करने से, कितना ज़ादा difference हमारी ranking में आया, तो जब Google, S वाले words को और non S वाले words को, यानि singular और plural keywords को अलग-अलग consider कर रहा है, उसके according ranking अपनी बदल रहा है, तो as an SEO expert, आप logically सोचिए, मैं आपको जवाब देई नहीं कुछ, आप logically सोचिए, क्या singular plural keywords को अलग-अलग consider करना चाहिए या नहीं, तो I hope, answer आपको मिल गया होगा, कि एक singular plural keyword, दोनों की ranking, दोनों की volume, दोनों के competition में फर्क होता है, इसलिए हम भी as an SEO expert, दोनों ही तरह के keywords को, अलग-अलग इनकी research करेंगे, for example, digital marketing firm और digital marketing firms, दोनों में volume का भी difference होगा, अगर एक में 24 में, यह तो नहीं कहा थी, बहुत ही जादा difference होगा, लेकिन 10-20% का भी difference होगा, for example, अगर digital marketing firm पर, मेरे को 2400 का monthly search मिल रहे हैं, और मुझे digital marketing firms पर 2200 की searches मिल रहे हैं, तो मैं किस को choose करूँगी, मैं digital marketing firm को choose करूँगी, या firms को, तो मैं firm को choose करूँगी, तो यही logic आपको use करके, अपनी keyword research करनी है, बाकि depth में हम इसके बारे में बात करेंगे, I hope यह जो आपको, मैंने exercise करवाई, इससे आप कुछ idea आपको मिला होगा, कि जो अभी हमारा इस वीडियो का question था, क्या singular, plural keywords उनों अलग-अलग होते हैं, तो इसी लिए, जब भी आप keyword research करें, तो singular और plural words को अलग-अलग consider करें, और दोनों की अलग-अलग research करें, जब मैं आपको practically यह बताऊंगी, कि किस तरह से आप keyword research कर सकते हैं, तब हम इन चीजों को और भी depth में समझेंगे, practically समझेंगे. SEO की keyword research में, सबसे important step होता है, brainstorming for keywords. Brainstorming, यानि अपने brain का, अपने mind का, अपने logic का use करके, keywords के different-different ideas निकालना. तो आज की इस video में, मैं आपको बताने वाली हूँ, कि किस तरह से आपको different-different keywords निकाल सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने brain का use करके. So, आज की इस video में हम बात करेंगे, कि SEO के लिए, keywords जूढने से पहले, जो हम brainstorming करते हैं, वो आखिर करें कैसे. देखिए, जब भी कोई भी हमारे पास project आता है, या फिर कोई भी हमारे पास web page आता है, जिसकी हमें keyword research करनी है, तो उस page के लिए, सबसे पहले तो हम उसका content देखते हैं, कि आखिर उस पर क्या content पढ़ा है, और उस content से related, हम keywords के idea's generate करने की कोशिश करते हैं, खुद से ही, ठीक है, कैसे, for example, मेरे पास एक website आती है, जहांपर different different IT courses, बहाँ पर हैं, और उसमें से जैसे एक page पर आती हूँ, मैं, जिस डिजिटल मार्केटिंग से related है, डिजिटल मार्केटिंग related course, training, इस तरह की चीजें उस page पर पढ़ी हैं, तो उस page के लिए, अगर मुझे keyword research करनी हैं, तो मैं सबसे पहले ये सोचूंगी, कि क्या वो keywords हो सकते हैं, जो की मेरे page से related हैं, जो की मेरे इस page की content से related हैं, तो उस ताइम मेरे माइन में खयाल आएंगे, जैसे digital marketing course, digital marketing training, या फिर digital marketing course in budget, इस तरह के keywords में ideas, मतलब मेरे माइन से मैं generate करूँगी, और basically मैं ये सोचने की कोशिश करूँगी, कि मेरी audience क्या search करेगी, जब वो expect करेगी, मेरा webpage अपने search engine result page पर, तो अब यहाँ पर सबसे बड़ी गलती हम ये करते हैं, कि हम ये सोचते हैं, कि हम क्या search करेंगे, देखिए ये नहीं सोचना है, देखिए जैसा भी आपका educational skill background है, आप उसी तरह की का keyword सोचेंगे, लेकिन हर एक audience, हर एक user से हम expect नहीं कर सकते, कि वो इतना technical सोचे, तो इसलिए मुझे वो हर चीज़ कंसिडर करनी पड़ेगी, जो कि मेरी audience सोच सकती है, भली एक school student है, जिससे digital marketing के बारे में कुछ नहीं पता, उसे भी मेरा web page मिल जाए, तो वो person क्या keyword टाइप करेगा, उसे तो digital marketing के बारे में पता ही नहीं है, तो ऐसे cases में, अगर वो person type करे कि best IT courses, तो भी मैं कही ना कहीं उसको relate करने की कोशिश करूँगी, digital marketing से, जैसे कि मेरी audience अगर type करे कि best internet marketing, या फिर social media course, या फिर search engine course, इस तरह कि अगर वो keyword type करे, तो भी उसे मेरी web page दिखे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये categories हैं कि इसकी digital marketing की, तो सबसे पहले तो आपको ये सोचना है, कि एक जो audience है, एक जो हमारा user है, वो क्या-क्या keywords type कर सकता है, तो ये खुद से ही आपको सोचना है, फिर उसके बाद में हम ये सोचेंगे, कि हमारे web page पर जो भी content बढ़ा है, तो जो main keyword है, उसका जैसे digital marketing, तो digital marketing की और क्या categories बन सकती हैं, तो सबसे पहले हमने अपने mind से सोचा, कि audience क्या search कर सकती है, फिर हमने ये सोचा कि उस keyword की और क्या-क्या categories बन सकती है, जैसे SEO, SMO, email marketing, affiliate marketing, और बहुत सारी categories बन सकती है, तो इन सारी categories को आप not down कर लीजिए, फिर हम help लेंगे खुद Google की, जैसे मैं आपको बताया था, कि Google खुदी हमें काभी सारे hints देता है, बस हमें पता होना चाहिए कि उनको use कैसे करना है, तो चलिए, फिर हम directly चलते हैं Google पर, और देखते हैं कि वहाँ से हम कैसे और भी जादा brainstorm कर सकते हैं, हमारे keywords को, अब brainstorming से आप क्या समझते हैं, ब्रेंस्ट्रोमिंग का मतलब अपने दिमाग से पूछना कि इस पर्टिकुलर बिजनस के लिए, इस पर्टिकुलर वेबसाइट के लिए, वेब पेज के लिए क्या keywords बन सकते हैं, तो बिल्कुल खुद से ही पूछिए, थोड़ा सा logic यूज करके, जैसा मैंने बहुत बार बोल चूँँ की, डिजिनल मार्केटर बनने के लिए, एक SEO एक्सपर्ट बनने के लिए, आपको logic होना आपके पास बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो अपने उस logic से पूछिए, कि इस पर्टिकुलर बिजनस के लिए, क्या हमारे keywords बन सकते हैं, जैसे, पर एक्सामपल, अगर जैसे मेरा बिजनस है, house cleaning services का, और पर्टिकुलर से एक्सामपल मिलेते हूं, डेली location है, या कोई बड़ी city location ले लेते हैं, ठीक है, डेली एक बार एक्सामपल रखते हैं, so house cleaning services, and Delhi मेरी location है, अब याँ पर कोई भी person, जैसे खुद से पूछिए, कि अगर मुझे house cleaning services चाहिए, डेली में, तो मैं क्या type करूँगी, ठीक है, बहुत सारे आपके ideas आ सकते हैं, हो सकता है, मेरे mind में जो idea है, वो आपसे अलग हो, लेकिन ऐसा नहीं कि हम उसको finalize नहीं कर देंगे, हम उस पर research करेंगे, चीक है, तो एक बार पहले आप idea generate कीजिए, जैसे मैं कहती हूँ, house cleaning services in Delhi, ये मेरा keyword होगा, तो इसलिए हम मैं क्या करती हूँ, गूगल पर ये keyword type करती हूँ, और वो keyword होगा, जैसे house cleaning, so house cleaning services in Delhi, ये मैंने keyword type किया, और मैं use कर रही हूँ, खुद Google को ही, क्योंकि Google से बेटर किसे बता होगा, कि कौन सा famous keyword है, इस topic पर, तो इसलिए मैं Google का ही use कर रही हूँ, तो Google से मुझे बहुत सारे LSI keywords भी मिल जाएंगे, कैसे देखते हैं, तो सबसे पहले मैंने keyword simply यहाँ पर टाइप किया, और मैं आपको कुछ और भी यहाँ पर techniques बताऊंगी, इसलिए मैंने बोला कि वीडियो को end तक देखना, तो house cleaning services in Delhi पर, जैसे ही मैं यहाँ पर scroll down करूँगी, यहाँ पर मिरे को कुछ और, हर page के नीचे, सब के end पर मुझे और कुछ keywords मिल जाएंगे, जैसे की home cleaning services in South Delhi, जैसे की home cleaning services in South Delhi, जैसे हैं, आप देखो मुझे यहाँ से एक और आइडिया मिलेगा, कि house को home भी बोला जाता है, कुछ लोग house लिखेंगे, कुछ लोग home लिखेंगे, तो इसलिए home cleaning services in Delhi भी एक keyword बन सकता है, उसके लाबा house cleaning services near me, near me तो देखिए local listing के लिए जादे यूज होता है, house cleaning services in Delhi NCR, तो डेली और डेली NCR ये एक LSI keywords का रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि डेली का जो major portion है, वो NCR में है, चीक है, so deep cleaning services, तो ये एक हमने acronym लगा दिया यहाँ पर, best home cleaning services, best यहाँ पर word use हो गया, home cleaning services हो गया, urban clap, ये तो definitely क्या हो गया, navigation keyword हो गया, लेकिन मैं इसका भी use आपको पताऊंगी, इसी वीडियो में कि कैसे आप यूज कर सकते हो, home cleaning services, price list, यहाँ पर एक keyword आगया, चीक है, यहाँ से मुझे कुछ idea मिल जाएंगे, तो आप इसमें से जो जो मैं आपको keywords के idea सही लगते हैं आप उनको no down कर लो, no down करने के बाद में देखिए, और ideas कहां से मिल सकते हैं, चीक है, अब देखो, जैसे ही मैंने यहाँ पर क्या रखा, अपना cursor रखा, और मतलब यहाँ पर मैं आगे कुछ टाइप कर सकती हूँ, लेकिन मैं टाइप निकर रही, यह देखो, यह जो black वाले keywords लिकर हैं आपको, यह बेसिकली देखो, जो कि मैंने नहीं लिखे हैं अपने इसमें, जैसे house cleaning services in Delhi NCR, best home cleaning services in Delhi, house cleaning services near me, house cleaning services द्वारका, मतलब द्वारका में जादर सर्च किये जाते हैं, तो मैं particular द्वारका जो कि डेली का ही एक एडिया है, वो यूज कर सकती हूँ, यह देखें, यहाँ पर कुछ ideas निकल रहा है, अब मैं आपको कुछ यहाँ पर tricks बताती हूँ, कि कैसे आप इसको use कर सकते हो, और बेटर तरीके से, अब जैसे यह तो हो गया house cleaning, तो मैं एक बार type कर लेती हूँ, cleaning services, और अब मैं क्या करती हूँ, बैग जाती हूँ, मतलब अपने कर्सर को ले जाती हूँ, इस space को हटाती हूँ, और यहाँ पर मैं लगा देती हूँ, अंडर स्कोर, चीकिया, और अंडर स्कोर के बाद मैं ऐसे space दे देती हूँ, आप देखो, आप जो मेरी यह वाले words देना, जो बीच वाले words थे, यह यहाँ पर disclose हो गए, तो यह एक ट्रिक है, जो कि आपको पता होनी चाहिए, कि आप कोई भी words दिखिए, उन words के अगर बीच वाले keywords आपको खोलना है ना, तो यह दिखिए, यहाँ पर मेरे ideas निकलाते हैं, इसको जरूर यूज़ कीज़ेगा, ऐसे underscore डालके, make sure underscore के दोनों साइट स्पेस हो, और फिर आपके दो major keywords हो, और cursor को आप यहीं रखेंगे, तो cleaning house services, cleaning carpet services, तो अगर मेरी company, मेरा business ऐसा है, जो कि carpet cleaning services भी प्रोवाइड करते हैं, तो मैं यह यूज़ कर लूँगी, cleaning home services, cleaning house, cleaning apartment, sofa, office, pool services, अगर pool services प्रोवाइड करते हैं, तो हम definitely इसको यूज़ कर लेंगे, तो यहां से मुझे कुछ LSI keywords इस तरह से निकल रहे हैं, जिससे मुझे ideas जनरेट हो रहे हैं, देखो, ideas जनरेट करना, आपको गूगल पर ही बता दिये, एक और मैं आपको तरीका यहां पर बताना चाहूंगी, next brain's roaming आप कर सकते हो अपने competitors से, ठीक है, देखो, number one पर इस, जैसे मैं पहले बाला जो मेरा keywords आना वो मेंड ले लेती हूँ, जैसे house cleaning services in Delhi, इस पर आप देखेंगे, तो local listing को एक बार छोड़ दो, और यहां से शुरू करो, number one पर urban company आएगी, क्योंकि उनकी monopoly चलती है, और कह सकते हैं, सबसे पुरानी इस field में है, तो देखें, इनका है full home cleaning in Delhi NCR, देखें, house cleaning services इन्होंने keyword यूज किया है, house cleaning services इन्होंने यूज किया है, तो इस तरह से हम इसको थोड़ा सा न, जैसे house मेंने हटा दिया, और इस तरह से मैं brainstorm करूँगी, और keywords देखूँगी, अब देखें, यह जो नीचे वाले suggestions थे न, यह यहां पर change होगे, यहां पर office cleaning आ गया है, home आ गया है, तो यह आपने कुछ इस तरह के ideas आप जनरेट कर लोगे, उसके अलावा यह जो यहां पर F&Q आता है, how much residential cleaning services, तो residential cleaning services मेरे को एक और idea मिल गया है, तो ऐसे आप करके, कुछ ideas जनरेट करोगे, अब मैं आपको बताती हूँ कि यह जो अभी तक हमने activity की, इससे कितने ideas हमने randomly generate कर लिये हैं, यह आप देखिए, यहां पर कुछ ideas generate हुए हैं, यह मैंने थोड़ा सा time लिया, उसमें यह सारे कुछ ideas generate हुएं, अभी यह मेरे final keywords नहीं हैं, अभी मुझे और भी research करनी हैं, यह सर्फ मैंने अपने brain का use करके, थोड़ा सा mind use करके, यह कुछ keywords निकाले, इनके और भी combinations भी बन सकते हैं, कुछ इनमें changes की भी ज़ुरत हैं, लेकिन अब इनका use हम कैसे करेंगे, tools का use करके, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको Google AdWords से भी बताऊंगी, कि कैसे वहां से आपको और ideas generate करेंगे, and फिर finally हम analysis पर चलेंगे, कि कैसे इनहीं keywords का हम यह देखेंगे, कि इनमें से कौन सा keyword हमारे काम का है, कौन सा नहीं है, इसके लिए हम paid tools की use लेंगे, जैसे uber suggest semrush, तब मैं आपको complete information दोंगी, कि किस तरह से इनहीं keywords का use करके हम आगे, जैसे मालने, जब यह 13 keywords हैं, 13 से 1300 तक keywords हम निकालेंगे, और उनका analysis करेंगे, so एक छोटा सा मैंने आपको hint दिया, कि कैसे आप brainstorming करके, कुछ idea generate कर सकते हो, अभी हमने सिर्फ और सिर्फ help ली है, normally Google के serve की, Google के search engine की, तो अभी आप कोई भी अपना topic ले लीजे, मैंने जैसे ये example लिया, कोई भी दूसरा example ले लीजे, and खुद की keyword research की, अभी brainstorming शुरू कीजे, इस scores को ऐसे ही treat कीजे, जैसे कि आप practically कहीं सीख रहे हैं, and I wish कि जल्दी से आप SEO सीख जाएं, अच्छे से और expert बन जाएं, So, इस वीडियो में हमने देखा, कि कैसे आप खुद Google का use करके, और अपने mind का use करके, brainstorm कर सकते हो अपने keywords को, आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, कुछ basic points जो कि आपको SEO की keyword research शुरू करने से पहले पता होनी चाहिए, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप LSI keywords को आप पता लगा सकते हैं, साथ ही कैसे questions वाले keywords को ढून सकते हैं, और साथ ही आपके base keyword पर rank करने वाली जो top websites उनका keyword analysis कर सकते हैं, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, आज किस वीडियो में हम कुछ basic points समझेंगे जो कि keyword research के लिए बहुत ही ज़ादे जरूरी है, इससे पहले वाली videos में हम समझ चुके हैं कि keywords क्या होते हैं, सभी types हम keywords के कर चुके हैं, अभी हम थोड़ा सा practical सारा काम करेंगे, एक-एक website का use, एक-टूल का use में आपको practically करके दिखाने वाली हूं, तो चलिए फिर directly Google पर चलते हैं, अभी सबसे पहले शुरुआत करते हैं case study से, क्योंकि आप लोगों का भी एक comment आया था previous videos पर, कि कई बारें ऐसा होता है कि आपने keyword टाइप किया और आपको बहुत सारे pages मेले, और उनमें से कोई ऐसा page जिसकी ranking तो बहुत अच्छी है, लेकिन उस page पर जो हमने keyword टाइप किया है वो कहीं भी नहीं है, तो यह कैसे होता देखिए, कुछ तो देखिए black hat SEO का part होता है, लेकि कुछ cases में कि जहां पर आप अपने HTML को change कर देते हैं, crawler के according and जो आपका user है उसको words अलग दिखते हैं, तो जिसे हम cloaking बोलते हैं, लेकिन 90% cases में ऐसा होता है, लेकिन उसका reason black hat SEO नहीं होता, तो क्या reason होता है, चलिए पहले तो हम case study देख लेते हैं, जैसे मैं कोई भी keyword टाइप करती हूँ, जैसे मैंने एक बहुत common keyword जैसे type किया, that is fashion clothes in Delhi, तो यह मेरा keyword है, मैं multiple type के keywords आपके लिए use कर रही हूँ, जैसे आपको हर एक field की knowledge हो, so fashion clothes in Delhi, मैंने यहां पर search किया, अब देखिए, यह तो हमारा Google My Business का part हो गया, अब यह देखिए first website, that is 16 best multi designer stores in Delhi, अब यहां पर थोड़ा सा notice कीजिए, क्या आपको यहां से लेकर यहां तक, मतब यह जो इस page की detail यहां पर आ रही है, क्या यहां पर कहीं भी मेरा जो यह particular keyword है, that is fashion clothes, जो की मेरा main keyword है, इन डेली तो चलिए location है, तो fashion clothes क्या आपको यहां पर कहीं भी दिख रहा है, नहीं, मुझे नहीं दिख रहा, एक आम करते हैं, पेज को open करके देखते हैं, वहां पर तो हमारा जरूर पक्का यह keyword होगा, keyword हमारे क्या है, fashion clothes in Delhi, अब देखिए, क्या आपको यह main heading लिखी हुई है, हमारे इसकी, आपको दिख रहा है यहां पर नहीं दिख रहा है, सेम विद यह देखिए, यहां पर भी मेरा यह description लिखा हुआ है, इसमें भी कहीं भी fashion clothes का जिक्र नहीं है, सेम विद आप पूरे इसको scroll down करेंगे, कहीं भी आपको नहीं दिखेगा, अब सवाल आता है, ऐसा क्यों हो रहा है, जब जो मैं keyword यहां पर use कर रही हूँ, वो जब हमारे top ranking websites में देखी नहीं रहा, तो आकर फिर हम क्यों keyword research कर रहे हैं, देखिए, इसका जवाब मैं सिर्फ आपको एक word में दूँगी, और जो भी person सारी विडियो देख रहा है ना, designer clothes चीक है, तो designer clothes या फिर stores चीक है, यह हमारे क्या है, fashion clothes का एक क्या है, LSI keyword है, तो LSI keyword भी एक reason हो सकता है, कि आपका जो main keyword है वो आपको top ranking website में नहीं दिख रहा, क्योंकि उसका synonym यानि कह सकते हैं उसका LSI keyword उस particular web page पर use किया गया है, तो यहां पर एक बात तो clear हो गई, कि हमें सिर्फ और सिर्फ हमारे main keyword पर focus नहीं करना, बलकि हमें उस keyword के LSI keywords भी ढूनने हैं, जब मैंने LSI keywords वाली वीडियो में बात की थी LSI keywords की तब मैंने आपको बताया था कि काफी सारे ऐसे tools हैं, यहां से हमें एक आइडिया मिला और भी आप scroll down करते जाएंगे तो देखिए fashion designer, boutiques, तो boutiques देखिए मैं यह तो नहीं कहती है कि exactly synonyms हैं लेकिन LSI keyword है, उसके अलावा multi designer clothing store आप देख सकते हैं, 15 boutiques आप देख सकते हैं, street style, style एक word आगया जो कि fashion का एक कहीं ना कहीं LSI keyword है, तो यहां से एक आइडिया मिल रहा है, इस तरह से आप multiple keywords का analysis कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि ऐसा जरूरी नहीं है कि exact keyword हमें मिले, उसका LSI भी हमें मिल सकता है, तो इसलिए चलिए आप कुछ टूल्स देख लेते हैं, देखिए एक यह टूल है, जिसका नाम है LSI graph, LSI graph आप नमली टाइप कर सकते हैं, नहीं तो LSI graph.com भी इसका URL आप exactly टाइप कर सकते हैं, तो यह जैसे ही मैं टूल यहां पर open करूंगी तो इस तरह से यह search box आएगा, जिसमें आप कोई भी keyword टाइप कर सकते हैं, जैसे हमें यह LSI graph पर यहां पर मैं अपना एक main keyword करूंगी, और उससे related जो भी सर्ब पर मुझे LSI keywords दिखेंगे न, वह यहां पर आ जाएंगे, तो let's start with an example, जैसे मैं बहुत ही simple सा एक keyword टाइप करती हूं, that is water, आप अपने according देख सकते हो, अपने according इसको और research कर सकते हो, मैं multiple type के keyword जो हैं, यहां पर search कर लेती हो, अब देखें, यहां पर water मैंने टाइप किया, अभी location यहां पर United States है, लेकिन जब आप premium version इसका खरीदेंगे, तब ही आपको इसका location change करने का option मिलेगा, तो आप देख सकते हैं, कि यहां पर कुछ हमें LSI keywords मिल रहे हैं, that what is water made of, water molecule, water definition biology, and what is importance of water, properties of water, यह examples आ रहे हैं, मैं इसको थोड़ा सा और niche affected कर देती हूं, that is marketing, तो देखें, जैसे मैंने marketing type किया, तो अब मेरे को दोनों साइट में आप यहां देखिए, यह तो टॉप performing content United States का से server है, तो उसके according यह आ रहा है, और यहां पर काफी सारे LSI keywords हैं, बिसनेस, मतलि यह related कुछ keywords जो क्या बन सकते हैं, what is marketing concepts, simple definition of marketing, what is marketing to you, marketing management, importance of marketing, यह इतने सारे यहां पर keywords आ रहे हैं, और साथ साथ में उनकी volume भी आ रही है, अब मैं इसको तोड़ा सा और थोड़ा सा specific कर देती हूं, that is digital marketing, तो यह आप देखेंगे, तो और LSI keywords आ गए हैं, जिस्टर मार्केटिंग डेफिनेशन, examples, and strategy, यह देखें यहां पर related, जितने भी categories बन सकते हैं, वह यहां पर आ रही है, और उसके अलावा आप देखोगे, यहां पर वह हमारा content आ रहा है, जादा effective है, तभी टूल आपके लिए रहेगा, जब आप अपनी location में अपनी country डालेंगे, तभी आपके लिए जादा effective रहेगा, तो इसके लिए प्रेमियम वर्जिन अगर आप चाहते हैं, लेकिन Google से भी आप एक general idea ले सकते हैं, जैसे कि मैं यहां पर टाइब कर देती हूँ, digital marketing, digital marketing में आप जैसे scroll down करोगे, तो यहां पर आपको कुछ ideas मिल जाएंगे, digital marketing course, digital marketing business company, what is digital marketing strategy, how to do digital marketing, यहां पर कुछ ideas मिल जाएंगे, उसके अलावा जैसे आप competitive analysis भी कर सकते हूँ, अब एक important task, जो कि हम keyword research के time करते हैं, वो है इस किसी particular topic से related questions झूणना, और उसके लिए जो मैं टूल का यूज कर रही हूँ वो है answerthepublic.com, answerthepublic.com आप टाइप कर सकते हो नहीं, इस tool में basically एक topic से related हमारी audience क्या question पूछ सकती है, यानि एक दम जो typical informational keywords होते हैं, वो आपको यहां से मिल जाएंगे, so मैं जैसे example यहां पर जैसे type करती हूँ, for example, जैसे अभी हमने यहां पर टाइप किया, तो मार्केटिंग टाइप करती हूँ, वो सारे आपको यहां पर मिल जाएंगे, मार्केटिंग मैंने type किया, स्क्रोल डाउन करूंगी तो यह देखिए, विजुलाइजेशन वाले option में यह बहुत ही अच्छा से इंटरफेस बना दिख जाएगा, कि इस से related, मतलब इस प्रपोजिशन से related, marketing is the broad term that refers to marketing is everything, marketing is process which is marketing is dead, is marketing is everywhere, उसके लावा नियर आ रहा है, so marketing near me, 2 का आप देखेंगे, marketing to parents, marketing to seniors, and उसके लावा 4 यहां पर आ रहा है, marketing for dummies, for small business, for vaginas, for schools, जितने भी ऐसे keywords बन सकते हैं, वो यहां पर आ रहा है, उसके अलावा यहां पर आप इसको अगर इस तरह से visualization नहीं देखना चाहते हैं, तो आप यहां पर simply data भी आपको मिल जाएगा, कि can से शुटू होने वाले keyword, जहां पर question है, marketing जहां पर आया है, is जहां पर with है, to है, near है, यहां से भी आप निकाल सकते हैं, यहां से भी आप निकाल सकते हैं, यहां से भी आपको questions मिल जाएगे, यह एक tool मुझा लगा आपको इसके बारे में बता होना चाहिए, अब एक और tool जिसके बारे में आपको पताना चाहूंगी, इसके लिए आपको पहले सबसे पहले पता है क्या करना पड़ेगा, Google पर अपना जो आपका seed keyword है, यानि seed keyword यानि वो main keyword है, जो कि आपके पूरे content से related, जो एक main keyword यानि आपका seed keyword कहला है, तो seed keyword type करना है, और seed keyword पर देखना है कौन सी वेबसाइट है वो रांक कर रही है, जैसे मैं यहां पर एक keyword करती हूं, for example, house cleaning services in Delhi, यह मेरा keyword था, इसका मैं आगे भी यूज करूँगी, so, देखिए, अर्बन कंपनी यहां पर यूज हो रहा है, अर्बन कंपनी तो चलिए ठीक, अब खुद में ही brand है, एक nobroker.n, यह एक website है, तो मैं इसको एक बार open कर लेती हूं, और इस website का जो यह वाला page है, जहां पर cleaning services दिखा हो रहा है, इसको मैं copy कर लेती हूं, तो यह URL copy करने के बाद मैं, मुझे Google पर simply type करना है keyword density, ठीक है keyword density, अब हम यहां पर density नहीं check कर रहे हैं, हम basically यह search कर रहे हैं, कि इस particular website ने क्या keywords कितने time use किये हैं, ठीक है, मैंने यह वाले tool का use कर रही हूं, SEO review tools, ठीक है, तो यहां पर मैंने अपना domain यहां पर put किया, चीक है, और उसके बाद मैं आप perform check एक बार कर देंगे, तो अब यहां पर इस website का complete मुझे यह बता दिया है, कि कौन सा keyword कितनी बार use हुआ है, cleaning word को 56 times इन्होंने use किया है, services को 54 times use किया है, उसके लाब होम, डेली, no broker, service, professional, clean, time, यह सारे keywords इन्होंने use किया है, एक बार यह सारे one word phrases है, two word phrases की बात उन्हों तो cleaning services इन्होंने 27 times use किया है, services Delhi, cleaning, house loan, professional services, hiring professionals, cleaning home यह इन्होंने इतनी time use किया है, और three word की बात करूं तो अगेन आप देख सकते हैं, इन्होंने 6 बार यूज किया है, house cleaning services इन्होंने 8 बार यूज किया है, तो यह इस तरह से जैसे आप scroll down करते जाएंगे, आपको इनके keywords दिखते जाएंगे, details workers, works no broker, no broker, यह यहां पर इन्होंने keywords जो हैं use किये हैं, so basically इस tool से आप यह idea लगा सकते हो, कि किस domain ने जो भी हमारे competitors हैं, जो कि हमारे desirable keywords पर top पर rank कर रहे हैं, उन हमारे competitors ने क्या keywords यूज किये हैं, तो यह आप यहां पर एक analysis कर सकते हो, so यहां पर हमने तीन चीजन समझी, सबसे पहले तो LSI keywords हम कैसे ढून सकते हैं, और दूसरी फिर हमने बात की, कि कैसे हम एक topic से related questions जून सकते हैं, और last में हमने यह समझा, किसी competitor के keywords को कैसे find out कर सकते हैं, कि उसने क्या-क्या keywords यूज किये हैं, तो यहां पर हमने देखे कुछ important steps, जो कि आपको keyword research करने से पहले जरूर करने चाहिए, आज की इस video में हम आपके लिए लेकर आए हैं, Google AdWords के keyword planner का complete tutorial, और साथ ही बहुत लोगों को यह doubt रहता है, कि Google AdWords जो है वो तो paid ads के लिए यूज होता है, तो हम इसको SEO की keyword research के लिए क्यों use करते हैं, तो इस चीज का भी जवाब मैं आपको आज की इस video में दोंगी, तो विडियो को इन तक देखेगा, क्योंकि practically मैं आपको समझाने वाली हूँ, कि Google AdWords का keyword planner आप किस तरह से अपनी keyword research को बहतर करने के लिए use कर सकते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं कि Google AdWords, जैसे की नाम से ही पता चल रहा है, यह ads के लिए है, यानि PPCs के लिए है, paid ads के लिए है, तो क्या इस tool का जो keyword planner है, क्या हम उसको SEO की keyword research के लिए use कर सकते हैं? देखिए, अगर मैं analysis की बात करूं, keyword research का मतलब keywords को ढूंडना कि क्या क्या हमारे topic से related keywords बन सकते हैं, keyword analysis मतलब उन ढूंडे हुए keywords में से best keywords को निकालना, यह हम समझ चुके हैं, तो अगर मैं बात करूं keyword analysis की, जब आपको choose करना है कि कौन सा keyword हम मैं काम में लूं, किसकी volume जादा है, किसका competition कम है, या फिर जो भी आपके parameters हैं, उस case में आपको Google AdWords का keyword planner यूज नहीं करना, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया था keyword research का पहला step होता है keyword research, यानि keywords आप निकालिए, ढूंडिए कि आपके topics related क्या-क्या keywords हो सकते हैं, तो उस case में हम Google Ads के keyword planner की help लेने वाले हैं, क्योंकि देखिए सबसे important बात कि यह जो टूल है यह खुद Google का है, तो Google को better बता है कि कौन-कौन से keywords कितनी volume के साथ वहाँ पर हैं, तो हम अपने keywords के जो LSI keywords जूनने के लिए या फिर मैं कहूं और भी related keywords जूनने के लिए एक research करने के लिए हम Google AdWords का use करेंगे, लेकिन बाद में हमें और tools की भी जूरत होगी जिनका हम use कर सकते हैं, देखिए हर किसी का अपना तरीका होता है keyword research करने का, मैं आज आपको अपना तरीका बता रही हूँ, और हो सकता है कोई और person अलग तरीके से keyword research करता हो, लेकिन मैं जो भी चीज आपको इस video में बताऊंगी, जो भी तरीके मैं आपको इस पूरे course में सिखाऊंगी न, वो आपके logic पर based होंगे, कुछ भी चीज मैं अपने मन से मैंने नहीं create की है, यह मैं सारे logic based आपको चीजें बता रही हूँ, तो complete course आपको follow करना है, description box से आपको SEO की playlist का link मिल जाएगा, जहांपर आपको daily videos हम वाँपर add करते हैं, तो पुराने videos अगर किसीने miss की हैं तो वो देख लीजे, और playlist को save करके रख लो जिसे एक भी video आप miss ना करो, तो चलिए Google AdWords पर चलते हैं और Keyword Planner को explore करते हैं, अब हमें simply type करना है या तो आप type कर सकते है Google Keyword Planner, या फिर आप directly type कर सकते है ads.google.com, तो ads.google.com पर हमें करना है click, इसका Keyword Planner जो हमें use करना है, तो वापिस मैं इस पर account create करके ही आपको बता देती हूँ, तो डिरेक्ली हम जो Google Ads है उसकी website पर चले जाते हैं, तो आपको पूरा account create करके ही दिखा लूँगी, यह देखिए इस तरह से कुछ हमारा यह इसका interface देखेगा, आपको click करना है sign-end पर, अल्रेड़ी अगर आपका account बना हुआ है, नहीं तो आप get started पर click करेंगे, यह करने के बाद में कुछ इस तरह का interface देखेगा, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से आपको account create करना है, तो इस तरह के हमें window देखेगी, लेकिन इस window तक आने के लिए आपको login करना पड़ेगा, मैं login हूँ पहले ही, तो मैं आपको बता देती हूँ एक बार, चीक है, तो मैं इन्कॉगनिटों में open कर लेती हूँ एक बार इसको, और वापिस हम आजाते हैं, अब हम यहां पर देखिए, हमने get started पर click किया, अब कर आपको alrady account नहीं बना हुआ, नहीं तो अगर आपको alrady account यहां अचांट कर सकते हैं, और यहां पर switch कर सकते हैं, तो मैंने new google ads account पर click किया, उसके बाद माफचेंगे, तो यहां से आपका main advertising goal पूछा चाह रहा है कि आपको क्या आपको इस में से चाहिए लेकिन अभी मेरा मेन एम जो है वो एड्स रन करना नहीं है तो इसलिए मैं यहाँ पर कुछ भी क्लिक नी करूंगे और यहाँ पर एक उप्चन देख रहा है लेकिन मैंने जैसे बोला कि हमें अजरा नहीं करना है हमें बेसिकली सिर्फ और सिर्फ कीवर्ड प्लाने यूज करना है तो इसी दिए आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इसको आप सब्मिट कर दीजे एक बार जो भी इंफोमेशन है एक बार और यह देखिए आपका अपका अपर बढ गया है बहुत ही क्विकली हमने फ्री में यहाँ बना लिया है अब जब आप अप अपना बना बना लेंगे तो कुछ इस तरह से आपको अपना यह इंट आपका इसा। जो की मेरे पर्टिकूलर प्रोजेक्ट मेरी ब pakाशाइट इस से रिलेटड है जैसे की मेरा पेश्ट क्या था कि वेबसाइट इवलम्में Потξ क्या तो मैं ने इसको खिया कविए और मैं इसको हमारे ये वाला जो तूल है hoven Г author पर पेस्ट कर दोंगी analysis उसका करना है तो मैं इसको कॉमा देकर और एक और नया मतब एंटर करके space देके एक और नया keyword add कर सकती हूं चीक है so जैसे for example मैं यह web development course in Delhi कर देती हूं चीक है जी यह देखिए वैसे मैं आपको prefer यही करूंगी कि एक साथ जाधा keyword मत पूट कीजिए सिर्फ एक या दो keyword आप पूट कर सकते हैं चीक है so get result पर हमें करना है क्लिक आप यहां पर देखिए यहां पर यह automatically एक filter लगा होता है that is adult ideas को exclude कर दीजिए वह हमने कर दिया है अब यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर लोकेशन का option है चीक है अब यह location क्या है इसको थोड़ा सा समझते हैं यह basically all over India से जिसने भी मेरा यह keyword type किया है उसकी पूरी यहां पर detail आ रही है उसके साथ से volume आ रही है उसके साथ से competition आ रहा है लेकिन एक छोटा से सवाल है मेरा आप से अगर कोई परसंट टाइब कर रहा है website development training in Delhi तो उसका मेन मोटिव क्या है कि उसे service कहां चाहिए डेली में चाहिए तो ऐसे में अगर मान लीजिए कोई person US में बैठा है अमेरिका में बैठा है और वहां पर बैठके वो keyword type करता है website development in Delhi तो उसका मोटिव क्या है क्या उसे US में service चाहिए या डेली में देखिए अगर US में चाहिए होगी तो अपने आसपास नीर मी देखेगा या US की किसी city का type करेगा या फिर simply website development यूएस में बैठके type करेगा लेकिन website development in Delhi वो person तभी type करेगा जब उसको डेली में service चाहिए तो ऐसे में जब मेरे keyword में location included हो जैसे website development in Delhi, in Bangalore, in India, in US जब मेरे keyword में मेरे seed keyword में location mentioned है तो उस case में मैं अपनी location को सिर्फ इंडिया पर limit नहीं करूंगी जब बलकि मैं इसको all locations पर क्लिक कर दूंगी तो इस पर हमें click करना है जो भी इंडिया था उसको क्रॉस कर दिया तो यह all locations आ गई ठीके language क्या है English है तो language English है तो language English हमने कर दी ठीके उसके अलाबा गूगल की information चाहिए या और other search partners की भी तो आप इसको भी select कर सकते हैं that's completely optional ठीके लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगी कि नॉर्मली Google Ads का जो यूज किया जाता है वो किया जाता है paid ads के लिए तो हम SEO की keyword research में जो की इसमें हमारी PPCs यानि ads भी included होंगी बट मुझे उससे फर्क नी पड़ता मुझे तो सिर्फ या आइडियाज करने हैं क्योंकि मैं आपर average monthly searches वगरा पर नहीं काम करूंगी आपे जाता है यहाँ अपने ढ़्मों कर सकते हो क्योंकि कई सारे टूल्स अनल में हो सकता है कि काई सारे अनल में यहां सालवर के काई मुझे साल एक यंप कर यह शांड़ी बोलता है वहां सब्लिम को यह पीन तो सीन के बल्सक् и क्वेश म。 पर लोग करते हैं, इस पर कितने लोगों ने अपना content बनाया हुआ, या कितने ऐसे web pages जिन पर हमारा ये वाला particular keyword पढ़ा है, तो इसका competition low है, low का मतलब जादा लोग नहीं है, मतलब अगर मैं रेंज की बात करूं, तो यूं समुरों कि 35 तक ही, 0 सले का 35 तक ही इसका range है, आप अपना 3 month change, ad impressions, account change, यह सब चीज़े कर सकते हैं, लेकिन यह हमारे अभी काम का नहीं है, यह हमारे paid ads में काम आएगा, अब देखिए, यहां पर यह हमारे इतने सारे keywords निकलाए हैं, अभी आपको यह कम keywords दिख रहे हैं, लेकिन तो टोटक 30 pages हैं, तो अब मैं यहां पर क्या करूँगी, इस पूरी file को download कर लूँगी, लेकिन download करने से पहले मुझे पता है कि बहुत सारे result ideas आएंगे, तो एक बार मैं इसको थोड़ा से यहां पर filter भी डाल सकते हो, तो filter में क्या क्या filters आएंगे, जैसे कि मान लिजे मेरी नई website है, नई website को मुझे ranking पर लाना है, तो मुझे competition जिन पर बहुत जादा है, वो keywords नहीं चाहिए, तो इसलिए आप यहां पर low और medium competition को भी target कर सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है, कि आप high competition पर ही जाएए, high competition मतलब उस particular keyword पर बहुत सारे low content बना कर बैठे हैं, बहुत सारे low उसको use कर रहे हैं, तो इस तरह से आप different, different जो आपके particular filters हैं, वो आप यहां पर लगा सकते हो, okay, अब मैंने जैसे ही, यहां पर सिर्व ही competition लिया है, जो कि low और medium है, और यह जो मेरे keywords आए हैं, इनको मैं यहां से, यह वाला option है, यहां से डाउनलोड कर लोगे, चीक है, तो यह हमारा एक सा interface यहां पर समझ लिया, यह saved keyword का option है, तो यहां पर जो keyword आप सेव करते चाहेंगे, वो यहां पर आता रहेगा, okay, तो यह हमारा यहां पर एक keyword आ गया, अब मेरी जो sheet है, यह हो चुगी है, download, इस keyword को हम उपन करेंगे, इस sheet को हम ने open कर लिया, अब यहां पर देखेंगे, यहां पर बहुत सारी चीज है, इतनी सारी चीज है, मुझे नहीं नहीं चाहिए, वायो वाय चेंज, 3-month, competition, every month, मुझे तो सिर्फ दो तीन चीज है, तो इसलिए मैं क्या करूंगी, अब इस चीज में यह उड़ा दूगी, उड़ा दूगी, मैं डिलीट कर दूगी, जो मे करनसी की भी मुझे जरुरत नहीं, तो मैं इसको डिलीट कर देती हूँ, डिलीट कर दिया, जो वाली रो है, इन दोनों को भी मैं डिलीट कर देती हूँ, अब देखेंगे, तो आपकी sheet जो है, वो थोड़ी सी काम हो गए, अब यह आप देखेंगे, तो यहां पर आपके ज यह डाउन्लोड हो चुकी है, यह देखिए, मैंने इसको यहां पर कर दिया, डिलीट, चीक है, और वापस में आ जाती हूँ, जो जो मेरे काम की चीज़ा नहीं है, उनको मैंने यहां पर डिलीट कर देना है, जो भी मेरे काम करें, अब देखो, एवरेज मंती सर्च इस मेरे क अब यहां पर एक बार आप देखेंगे, तो इधर मुझे यहां पर अगर मैं स्क्रोल डाउन करती हूँ, तो मुझे एप्रॉक्सिमेटी एट कीवर्ट मिल गे, अब यहां पर Excel में जैसे बताया है, Excel में मुझे इसलिए काम करना पसंद है, तो यहां पर मैं इसको क्या कर स सकती हूँ, अच्छे से मैंनेज कर सकती हूँ, पूरा जैसे मैंने इसको कर दिया है, इस तरह से, competition आप देख सकते हैं, अभी यह जो competition है, और यह जो average monthly searches है, यानि जो अभी पहले range आ रहे थी 100 से 1K के बीच में, तो उसका 500 यह mid value ले लिया गया है, जहां पर 10 to 100 आ रहे थी उसको 50 ले लिया गया है, मतलब mid value ले लिया गया है, तो सबसे पहले तो मैं sorting कर दूँगी, मतलब average monthly searches के basis पर मैं सकी sorting कर देती हूँ, जैसे यह largest to smallest मैंने कर दिया, तो जो largest हमारा keyword है, largest volume के साथ, वो हमारा यहां पर आ गया है, competition और हमारे keyword है, उसी according change हो गया है, जहां पर य तो दुप्लिकेट के रहे हैं, मैं आपको सिंपल सी चीज बताती हूँ, यहां पर इस तरह से पूरा आप इसको क्लिक कर सकते हैं, पूरी रो को सिसे सलेक कर लीजे, conditional formatting में जाहिए, यहां पर highlight sales rules और duplicate values, जहां पर भी duplicate values हैं, वो यहां पर आ जाएगा, अब स्क्रोल डाउन कर दूगी, अब यहां पर मुझे मेरे keywords उनको थोड़ा सा हटाना पड़ेगा, तो अब मैं क्या करती हूँ, यह जो मेरे ऐसे keywords हैं, जो की 50 वाली range के हैं, उनको यहां पर skip कर सकती हूँ, तो अब यहां पर आप यह जो 170 के आसपास आपके keywords आए हैं, इनको आप filter करेंगे, और filter करने के बाद में, जो आपके कुछ keywords बच जाएंगे, उन सभी का analysis आप करेंगे paid tools की help से, यह हमने अभी तक help ली Google Ads की, अब हमारा थोड़ा paid tools का काम आता है, और थोड़ी सी brainstorming का काम आता है, तो यह दा हमारा complete tutorial of Google AdWords Keyword Planner, इसके बाद में, जो हमारे next step होंगे keyword research में, उसमें हमें कुछ private tools की ज़रत पड़ेगी, तो मैं आपको एक-एक tool का tutorial दूँगी, जिससे आप हर एक tool से familiar हो जाएं, और उसके बाद में, आप अपने logic के हिसाब से best tool को use कर सकें. SEMrush tool, एक ऐसा tool जो कि अगर मैं SEO की बात करूँ, तो उसमें one of the best tool माना गया है, तो आज की इस video में हम करने वाले हैं keyword research, हम different different keywords जूनेंगे with the help of SEMrush tool. So end तक video देखिएगा, क्योंकि इस video में आपको मैं एक-एक point बताने वाली हो, जिससे आप SEMrush का use करके keyword research कर पाएंगे. So SEMrush tool के हाज हम बात कर रहे हैं, तो वैसे तो कई सारे tools market में available हैं, लेकिन SEMrush tool काफी पुराना tool है, और काफी सारी चीज़े हैं, हमें इस tool से मिलती हैं, जो कि बाकी सारे tools में नहीं होती, बस इसका एक ही कमी है, वो यह है कि यह काफी expensive tool है, approximately 100 dollars से भी जादा आपको per month ही तो आज हम SEMrush का video देख रहे हैं, SEMrush का tutorial देख रहे हैं, तो next videos में मैं आपके लिए और भी जो famous tools हैं, उनका tutorial लेकर आऊंगी, so make sure आप चानल को subscribe करके रखें, जिससे इस तरह की important videos आपसे मिसना हो, तो चलिए फिर directly चलते हैं SEMrush पर, तो चलिए यह आगे हैं हम SEMrush प यहां से आप log in or sign up करेंगे, तो सबसे पहले आपको log in or sign up करना पड़ेगा, otherwise आप free tool भी यूज नहीं कर पाएंगे, तो पहले मैं आपको free version आप यूज कर सकते हो, उसका में थवड़ा सा idea देती हूं, तो सबसे पहले हम sign up कर लेते हैं, यहांनी account create कर लेते हैं, तो यह दे code add करना है, तो यह देखिए, जैसे हमने यहां पर code अपना enter किया, जो हमारे mail पर आया था, तो यहां पर आपको दो option फूशन है, कि pro and guru version, ठीक है, तो दोनों ही versions में 7 days का free trial है, तो आप इसको एक बार use कर सकते हो, एक attempt card का use करके, या फिर अपना कोई भी debit credit card हो, तो आप add कर पर बाद में 7 days बाद में remove कर सकते हो, ठीक है, तो लेकिन अगर यह भी use करना चाहते हो, तो आप continue कर सकते हो, with limited access, यानि कम access आपको मिलेगा, कम keyword research के time आपको मिलेगा, लेकिन आप उसका use कर पाऊगे, तो अभी मैं वही कर रही हूं, मैं limited access के साथ भी use कर रही हो, और फिर म यहां पर जैसे keyword overview वाला, क्योंकि mainly हम इसका use लेने बाले हैं, हमारे keyword research के लिए, तो keyword overview का option यहां पर आपको टाइप करना है, तो जैसे मैं कोई भी एक random keyword यहां पर टाइप कर देती हूं, जैसे digital marketing, यह करने के बाद में, यहां पर country पूछी चारही है, तो country आप चूज कर ल इसको analyze करने के बाद में यह देखिए, अब पूरा overview आगया, देखते हैं कि यह क्या के लिखा हुआ है, सबसे पहलों तो obviously यह country आगी है, हमारा keyword आगया, इसमें और भी keyword आप add कर सकते हो, और एक साथ analysis कर सकते हो, यह हमारी volume आगई है, जो हमने पहले समझी थी, कि volume या फिर दुनिया में, इसकी volume है, around 641.8K, और यहां पर यह country-wise आगया है, यानि इंडिया में सबसे साथ से साथ हैं, second number पर US में, then बाकी सारी यहां पर countries आगया है, okay, so यह आप देख सकते हैं, keyword difficulty, इसकी बात करें तो 100% है, देखिए, जैसे हमने बाकी टूल कर यूस करेंगे, तो मतलब competition भी हम जिसको बोलते हैं, या फिर कई बार इसका नाम SEO difficulty के नाम से भी जाना जाता है, तो जैसे कई बार किसी में range दी होती है, 0-100 तक, यह जो SEMrush है, यहां पर बेसिकली यह percentage होता है, तो 100% इसका result है, यानि keyword difficulty, 100% है, यानि बहुत जादा difficulty, यानि competition बहुत जादा ह है, उसके साथ ही, इसका intent है, सबसे चीज की, इस tool है, हमारे SEMrush, उसमें intent भी दिखा देता है, कि आखिर इस tool का intent किया है, यानि एक informational keyword है, जो की सही है, अगर मैं keyword यहां पर change करूंगी, जैसे माल लीजिए, मैं यहां पर digital marketing course ट्राय कर लेती हूँ, यहां पर आप मैं आपको बताऊंगी, अब आप देख सकते हैं, तो देखें, यहां पर result, आप देखें, यह बहुत ही अच्छी चीज है, जो कि हमें और किसी tool में देखने को नहीं मिलेगी, इस particular keyword पर total जो हमें Google sub, हमें results दिखाएगा, वो that would be approximately 4.4 billion, आप इसको देख सकते हो, यहां से, यहां पर results आ रहे हैं, कि इस keyword पर कितने results हैं, उसके अलावा इसका trend आ रहा है, तो बहुत ज़्यादा कम भी trend नहीं बोल सकते, डाउनफॉल नहीं है, यह हम already Google trends में समझेंगे यह चीज, जीके, so make sure आप देखें, उसके अलावा CPC and commercial पार्ट यहां पर आ गया, तो यह Google Ads के काम आता है, लेकिन जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ, कि Google Ads के लिए सबसे बेस टूल है, Google Ads कोद, Google AdWords जो है हमारा, उसके अलावा keyword की variations यहां पर आ गई है, तो total जो हमारी यहां पर volume आ रहे है, तो total keywords कितने हैं, approximately करीब एक लाग से जादा keywords यहां में दे रहा है, आप चाहें तो आप इन सब का analysis कर सकते हैं, लेकिन वो हमें करना नहीं है, क्योंकि इतना ज्यादा keywords में से आप चूस कैसे करेंगे best keywords को, ठीक है, तो यहां पर देखिए, और options देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़न है, यह देखिए, एक desktop का option आ रहा है, तो इसको मोबाइल पर भी क्लि अब यहां पर देखिए, यहां पर है sub analysis, मतलब इस particular keyword पर जो भी मैं आपको बोला, 4 billion से भी जादा results दिख रहे हैं, वो किस तरह से देख रहे हैं, देखो, इस keyword पर number one पर जो website rank कर रही है, वो यह है, दिन यह है, दिन यह है, तो यहां पर यह complete analysis आ जाता है, चीक है, अब य देख सकते हैं, कि यहां पर मुझे, मैं एक बाद चूस करके आपको बता देती हूँ, तो 10 ही मुझे starting के keywords देख रहे हैं, जबकि मेरे पास 1000 से भी जादा keywords है, लेकिन मुझे सिर्फ 10 ही देख रहे हैं, उस बाकी के लिए मेरे को trial खरीदना पड़ेगा, तो अगर आपकी ए नहीं तो free version से यह जो भी चीज़े मैं आपको बताई इतनी आप देख सकते हो, अब चलिए, मैं login कर लिती हूँ अपने account से, फिर उसके बाद हम देखते हैं, कि किस तरह से paid version में क्या-क्या चीज़े हमें अलग मिलती हैं, और आगे हम इसका कैसी use कर सकते हैं, तो यह paid version यह कोई अलग ताइप के keywords की research कर सकते हैं, अभी मैंने इंडिया ही location से लेकिया हुआ है, तो again वही same information आ रही है, लेकिन आप देखेंगे, जो keyword की variations है, इसको अगर मैं view all करूंगे, तो सारे keywords मुझे दिखेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर paid version लिया हुआ है, आपकी मर्जी है, इसका paid version थोड़ा सा expensive होता है, थोड़ा सा तो क्या मतब काफी expensive है, लेकिन इससे भी सस्ते जो tools है, इससे भी जो economical tools है, वो हमारे पास available है, UberSuggest की मैं बहुत ही जल्दी वीडियो लाने वाली हूँ, तो UberSuggest मैं आपको दूँगी, UberSuggest मैं यहाँ समझ लीजिए, कि बहुत जाती जाता ससता है SEMrush की comparison में, लेकिन SEMrush बहुत सारे अलग-अलग platform से भी आप खरीच सकते हैं, जहाँ पर आपको इतना जाता pay नहीं करना पड़ता, तो उसके लिए आप थोड़ा सा research कर लीजेगा, क्योंकि मैं disclose नहीं कर सकती, बाकी आप समस्तों गई होंगे, So, ये मेरे पास सारे keywords यहाँ पर exposed हो चुके हैं, सारे keywords मुझे देख रहे हैं, और सबका volume, keyword difficulty, KD मतलब keyword difficulty, and intent मुझे देख रहा है, I for informational, C for commercial, ये transactional keywords भी मुझे देख रहा है, तो ये काफी अच्छी चीज़े हैं, मतलब काफी अच्छे results मुझे दे रहा है, अब यहाँ पर keyword है, उस main keyword से related, जो broad, यहाँ पर हमारा match है, यानि सबसे ज़्यादा match कर रहे हैं, जो keywords वही उसने लिए हैं, अगर मैस जगह related कर देती हूं, तो देखो, आभी मेरे 105 अप्रोक्सिमेटली, करीब 1 लाग से ज़्यादा मेरे keywords हैं, लेकिन अगर मैने related keywords कर दिये, यानि एक तर keyword से digital marketing से related exact match कितने keywords मिल रहे हैं, तो वो है मेरे approximately 95.4K, तो देखे, आप नमबर देखे, चेंज हो गया है, यहाँ पर, यहाँ पर हम कर सकते हैं, तो देखे, यहाँ पर थोड़ी से number केम हो गया, देखे, मैं यह नहीं कहती हैं, जितने भी, जितने भी, जितने भी, जितने यहाँ पर देखे, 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 यहाँ पर कीवर्स मिलता है तो मेरे काम के नहीं है तो एक बार मैंने यह फिल्टर लगा दिया है कीवर्ड डिफिकल्टी आप अपने कॉर्डिंग देख सकते हो अगर नई वेबसाइट है तो ऐसे मैं मैं आपको सज्जिस करूंगी कि बहुत ही ज्यादा कर सकते हैं आपको किस में डावलोड करना है तो मैं सीजव मैं करूंगी तो मैं सीजव में करूंगी तो मैरे दोनों में ही डेटर था चाहेगा लेकिन मुझे अभी एकल में करना अचल में करूज आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं CSP बेसिकली जो Google शीट है वहाँ पर भी मर्ज हुजाती है चीके अब यह देखिए यहाँ पर जो मेरी फाइल है यह जो कीवर्ड है यह यहाँ पर डाउनलोड हो चुके है इसको मैं उपन करके भी आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से मेरा डेटा जो है डाउनलोड हुआ है तो अब आप देखेंगे यह इस तरह से मेरी जो शीट है यह डाउनलोड हो चुकी है मैं इसमें से क्या करूँगी जो irrelevant चीज है ना उनको मैं हटा दूँगी जैसे यह वाला जो मेरा पीपीसी वाला पार्ट है इसको मैंने यहां पर हटा दिया मैं इसको यहां पर इधर डिलीट कर दूँगी जिस्ट ए सेकेंड ओके सो हमने डिलीट कर दिया मैं सिर्फ ना कुछी चीज है रखूँगी और कुछी चीजों से मेरा मतलब है सिर्फ और सिर्फ मैं रखूँगी मेरा keyword और keyword के बाद में volume और keyword difficulty बाकी मैं सब को डिलीट कर दूँगी यह देखिए एक ही click سے मैं सब ही को डिलीट कर दिया चीक है कुछ short tail है कुछ long tail है तो यह आप अपने recording अब हमारा जो next step होगा उसमें हम इस in keywords में से best keywords को choose करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि approximately मेरे पास 91 keywords आये हैं चीक है अच्छा amount है और इन सभी का जो volume है वो 2000 से जादा है तो सभी explorable है तो यहां पर हमने देखा कैसे हम SEMrush को use कर सकते हैं आप मुझे comment section बताएगा कि आपका favorite tool keyword research के लिए कौन सा है मुझे तो देखिए SEMrush is no doubt really good लेकिन यह बहुत जादा expensive है तो हर कोई effort नहीं कर सकता इसका प्राइसिंग भी मैं आपको दिखा देती हूं इससे पहले आप comments करो मैं आपको value बता देती हूं तो plans जो इसके आप देख सकते हो कि अगर आपको सिर्फ एक person के लिए लेना है like pro version लेना है so that is आप 119 dollars मतलब approximately it would be 7000 के आसपास ही रहे का amount and इसका जो थोड़ा सा advanced version है वो 229 dollars है and business version इसका approximately 450 dollars है तो आप अपने according इसको देख सकते हो लेकिन मैं आपको next video में कुछ और कम expensive tools जैसे की Ubersuggest, H, REFs इसके बारे में बताऊंगी इस वीडियो में हमने सीगा SEMrush के बारे में बाकी और भी जब जैसे-जैसे हमारा SEO का course आगे बढ़ता जाएगा न मैं इस tool की और भी ज़्यादा help लेने वाली हूँ तो आप इसको थोड़ा से explore कीजेगा और मुझे definitely बताइएगा review दीजेगा इस tool का comment section में तो यहाँ आपने देखा कि किस तरह से हम बहतरीन keyword research कर सकते हैं with the help of this best tool called SEMrush नेक्स वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आऊंगी Ubersuggest और AHREF जैसे tools का complete tutorial आज किस वीडियो में मैं आपको पताने वाली हूँ उस tool के बारे में जिसका use हम खुद यहाँ WS Cube Tech में करते हैं और उस tool का नाम है Ubersuggest Ubersuggest one of the best tools है जिनका आप use करके keyword research और काफी जारी SEO related activities कर सकते हैं लेकिन आज की specific video में मैं बात करने वाली हूँ कि कैसे आप Ubersuggest का use करके keyword research या keyword planning कर सकते हैं तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो आज हम करने वाले हैं Ubersuggest का use और Ubersuggest का use करके हम निकालने वाले हैं कुछ amazing keywords इससे पहले वाली video में मैंने आपको बताया था Google Ads keyword planner के बारे में उसका use करके हमने काफी सारे keywords निकाले थे अब time आता है कि उन keywords का हम complete analysis करें क्योंकि Google Ads में जो हमें volume दिख रहा था जो हमें competition दिख रहा था वो accurate नहीं था क्योंकि उसमें paid ads भी शामिल थी लेकिन Ubersuggest में हम complete SEO के लिए use होने वाली volume और competition यूज करेंगे तो काफी जादा accurate ये tool है मैं 100% तो देखे कोई भी tool नहीं है keyword planning की अगर मैं बात करूं SEO के लिए लेकिन 90% तक we can expect कि 95% इसकी accuracy रहती है और काफी famous टूल है काफी सारी countries में और इंडिया की भी काफी अच्छी companies में इसको use किया जाता है तो चलिए फेर डिरेक्ली चलते हैं Ubersuggest पर तो सबसे पहले आपको open करना है Ubersuggest तो ये Ubersuggest पर हम आजाएंगे तो Ubersuggest इस website का पार्ट है तो आपको ये देखिए Ubersuggest या तो simply आप टाइप कर सकते हैं आपको नील पिटल पर जाकर Ubersuggest आप टाइप कर सकते हैं चीक है तो मैं यहाँ पर नॉमली मैं Google पर Ubersuggest टाइप कर दी हो और ये आजाता है फर्स वेबसाइड आपको यही मिलेगी तो अभी ये देखिए इस तरह से इसका इंटरफेज यहाँ पर दिखेगा आपको सिंपली सबसे पहले साइन इन कर लेना है सो साइन होने के बाद में ये कुछ इस तरह से दिखेगा यहाँ पर अल्रड़ी आप दा पेड वर्जन सो इसी लिए यहाँ यह सारी चीज़ें यहाँ पर शो हो रही है नहीं तो आप इसका जो फ्री वर्जन है वो भी एक बार एक्स्प्लोर कर सकते हैं लेकिन मुझे आपको अपको अप्लीट इसका नॉलिज जहना था इंडिविज्वल वाला आप देखेंगे तो ताट वुड भी 12 यूएस डॉलर्स अमांथ और यह काफी सही है अगर मैं सेमरश की बात करूं तो उसके कंपेरिजन में इसी लिए मैं इसको प्रिफर करती हूं थोड़ा सा तो इस तरह से मारा उपर सजिस्ट आता है जब हम लॉगिन करते हैं तो अब यहां पर देखिए इसका पहले इक बार इंटरफेस का पूरा अनालिस कर लेते हैं फिर हम की वर रिसर्च करेंगे इसका यूज करके तो सबसे पहले यह डैश बोर्ड है उस ही कीवर्ड से डिफरेंट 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 आइडियाज आपको मिल जाएंगे कीवर्ड बाइट्राफिक का यूज करके यानि मंतली वॉल्यूम का यूज करके आप कीवर्ड जून सकते हो similar websites उस keyword से कोई भी आप keyword पुट करेंगे और उस से similar जो websites वो यहां पर आजाएंगी content ideas आपको यहां पर मिल जाएगा उसके अलावा ये एक नया option आया है that is keyword list, keyword की आप कुछ personal list भी बना सकते हो so यह है हमारा traffic वाला option तो यहां पर traffic overview मिल जाएगा top pages by traffic आपको मिल जाएंगे किसी particular topic पर और सबसे important चीज जैसे की दो चीजों के लिए mainly मैं उबर suggest का use करती हूँ and one is keyword and second would be the backlink checker okay so बहुत ही अच्छा यह tool है मतलब backlinks की अगर मैं बात करूं और keyword की बात करूं तो इन दोनों के लिए it's amazing so backlink का overview मिल जाता है और कहां का और backlink की opportunity है वो भी आपको यहां पर पता चल जाती है तो चलिए जिस चीज के रिए mainly हम यहां पर आए है I am using the keyword keyword planner so keywords में आप जाएंगे तो keyword overview वाला section है यहां पर आप keyword overview पर क्लिक करेंगे so आपको यहां पर इस तरह सा option होगा यहां पर आपको अपना keyword put करना है or you have to search चीक है तो इससे पहले वाली वीडियो में हमने Google AdWords का use करके Google Ads के keyword planner का use करके हमने keywords की कुछ list निका ली थी उसमें से हमने जो भी keywords चूज किये है अपने recording उसको हम यहां पर एक एक करके analysis करेंगे और भी कोई ideas मिलते हैं तो उसको हम अपनी sheet में add करते जाएंगे बाकी stay tuned with us because मैं एक video लेकर आऊंगी जहां पर मैं आपको complete SEO की keyword planning का project करके practically करके दिखाऊंगी तो वहां से आपको और भी ज्यादा information मिलेगी यहां पर मैं keyword type करते हूं जो भी मैंने sheet बनाई थी तो अभी तक जो भी हमने keywords निकाले हैं मैंने आपको last video मां बताया था कि किस तरह से हमने filter करके Google AdWords से around 35 के असपास keywords निकाल लिये थे ads के लिए paid ads के लिए इस volume में जो paid ads वाली volume है competition में जो paid ads वाले जो मेरे competitors हैं वो भी included हैं तो मुझे उनको हटाने के लिए अब क्या करना होगा मुझे लिए देखिए मैंने दो और column बना लिए one is US volume US मतलब Ubersuggest volume and US competition यानि Ubersuggest competition आप अपने अब मैं क्या करूंगी इन सभी keywords को मैं copy करके और Ubersuggest के जो overview यहां पर paste करती जाओंगी और यहां पर जो location है आप देख सकते हैं तो यहां पर आप अपनी location और आप अपनी language सलेक कर सकते हैं अब जैसे अगर मैं इंडिया यहां पर टाइप करती हूं तो इंडिया में भी different languages यहां पर आ जाती हैं तो अगर आपका कोई यहां पर यहां पर टार्गेट करना चाहते हो तो आप यहां पर लांगविज सलेक करने का भी आपको पर्टिकॉलर option मिलता है और यह option हमने देखा था कि Google Ads में नहीं था इस option को आप explore कर सकते हो तो अभी मेरा keyword है वो basically English language मैंने select की हुई है और India मैंने location टार्गेट की हुई है अब यहां पर एक चीज है कि आपको यहां पर जैसे डेली भी अगर आप target करना चाहते हो तो आप डेली को भी टार्गेट कर सकते हो लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताय तो all over India से जैसे माल लीजे राजस्तान से भी अगर कोई person type कर रहा है housekeeping services in Delhi तो यह clear सी चीज है कि उस service जो चाहिए वो डेली में चाहिए तो मैं चाहूंगी कि उसकी भी volume मुझे पता चले तो इसलिए मैंने यहां पर India से लेकिया है language मैंने English यहां पर से लेकिया है और अब मै यहां पर थोड़ा से ध्यान दीजेगा कि जब हमने volume और competition वाली video की थी तब मैंने आपको कि volume को और किस नाम से जाना जाता है competition को और किस नाम से जाना जाता है वो भी चीज ने बताई थी तो अब आपको वो चीज यहां पर काम आएगी देखिए search volume हमारा इतना है यानि monthly search volume यहां पर आ रहा है तो monthly search volume है 480, okay? SEO difficulty जिसे हम basically बोलता है competition यह मैं आपको previous videos में बता चुकी हूँ तो यह SEO difficulty यहां पर easy है अब easy का मतलब क्या है कि 30 से काम है तो हमने सीखा था कि यह low competition है यह easy बोल सकते है यह low competition बोल सकते है यह paid difficulty है, cost पर क्लिक हमारे काम का नहीं है क्योंकि यह दो चीजे हमारे important है यह दो चीजे हमारे important है, okay? लेकिन Google Ads के comparison में 95% जैसे मैं आपको बता है 95% approximately यह accuracy इसकी रहती है, मतलब यह सही है, okay? यहां पर मैंने यहां पर इस keyword को हम चूज कर सकते हैं and यहां पर मैं जैसे डाल देती हूँ यहां पर हम इसको कर देते हैं put, okay? 480 हमारा था volume and 30 मेरा था competition, okay? ऐसे ही अब आपको हरे keyword को यहां पर आप select कर सकते हैं, search कर सकते हैं, जिसे मैं एक-ए keyword को यहां पर copy करती जाओंगी और इधर मैं यहां पर paste करती जाओंगी, okay? कि search gun के बाद में 260 and 31 यहां पर आ गया तो मैं इसको यहां पर जल्दी जल्दी लिखती जाओंगी अभी आप इसको थोड़ा सा कर सकते हैं तो मुश्किसे मैं आपको सब्सक्राइब करोंगी कि 20 कीवर्ड आपके बास जब रह जाएं तब ही आप अपर सारे कीवर्ड यहां पर निकाल ले तो यह देखिए पूरी शीट जो है यह मैं यह आपर फिल कर दी है यह देखिए अपर सब्सक्राइब कर दीखिए अब यह वाली जो हमने पहले जो गूगल एडवर्ड से जो हमने कुछ आइडियास निकाले थे उनको मैं एक बार हटा देती हूं देखिए यहां पर यहां पर यह सारे लो वाले कीवर्ड लेकिन यहां पर आप देखेंगे तो यह देखिए 45 यहां पर Ubersuggest के हिसाब से यह आपर competition है that is medium competition लेकिन मेरे को यह सेम कीवर्ड पर Google AdWords ने बताया था कि भाई यहां पर low competition है तो कही ना कहीं हम कह सकते हैं कि जो यह पेड टूल जैसे Ubersuggest हो गया सेम रश हो गया इन पर हमें जादा रलाय करना चाहिए rather than Google Ads मैं यह नहीं कह रही कि Google Ads सही नहीं है लेकिन वह जादातर पेड आड्स के लिए यह बात हम समझ चुके हैं तो इसी लिए सबसे पहले मैंने अब यह वाली जो रहता देती हूं और अब यह Ubersuggest वाली volume रह गई है तो इसको वापस से एक बार sorting कर देते हैं हम तो मैं इसको वाल्यूम के recording एक बार sorting कर रही हूं लार्जेस्ट तो स्मॉलेस्ट पर तो यह देखें यह मैंने सॉर्ट कर दिया और जो सबसे हाइस वाल्यूम वाला था वो यह आ गया और यह यह decreasing order में यहां पर मेरे जो keywords थे वह सेट हो चुके हैं और थोड़ा सा हम इस keyword analysis टूल को देख लेते हैं तो देखें यहां पर एक search by website भी option है तो अगर मैं अपनी website का link यहां पर पुट करती हूं तो मुझे नए keywords की ideas मिल जाएंगे एक बर में try कर लेती हूं जैसे wskubedic का ही मैं कोई page open कर लेती हूं जैसे wordpress training का यह page है चीक है इसका मैंने URL किया copy और मैं इसको यहां पर paste कर देती हूं और मैं search करूंगी English India मेरी location तो हैगी अब यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर मेरे को keyword ideas मिल रहे हैं तो यह आप देख सकते हैं जैसे इस पर 27,100 volume है लेकिन इस पर जो SEO competition है वो 59 है और यह देखिए आप जैसे interview question PHP है volume का भी अच्छा है इसका जो SEO difficulty यानि इसका जो competition है वो medium ही है और भी जो कम जो लो competition वाले है जो green वाले यह आप यहां पर use कर सकते हैं और यह यहां पर आपको काफी सारे ideas मिल जाएंगे आप जैसे हमने Google AdWords में समझाता है कि इसको पूरा डाउनलोड करने का वो भी हम कर सकते हैं और यहां पर आप different filters भी लगा सकते हैं कि मुझे वही keyword चाहिए जिनकी volume 1000 से लेकर 10,000 के बीच में हो तो मैं वो keyword भी select कर लेती हूँ अगर SEO difficulty की बात करूँ तो 0 से लेकर मैं जैसे medium की बात करते हूँ तो 69 तक ही की जो SEO difficulty है वो रखोंगी अब मेरी यहां जो यह sheet है मैं इसको export to CSV, export all और export selected तो मैंने एक keyword को यहां पर हटा दिया और कई लोग directly जो है वो uber suggest की help लेते हैं तो आप उस case में भी काम कर सकते हैं लेकिन जैसे मैंने बताया है कि Google Ads की help हमने इसी लिए लिए है क्योंकि वो बहुत जादा reliable source है LSI keywords की ideas है वो मिल जाते हैं यही reason था कि मैंने directly uber suggest का use ना करके मैंने सबसे पहले Google Ads से ideas निकाले और उसके बाद मैं मैंने उनका analysis किया तो अब आप देख सकते हैं कि इस particular page के लिए मेरे पास 83 अच्छे keywords आचुके हैं जिनका सबका जो volume है वो 1000 से जादा है and competition only medium and low है तो यह मेरे पास एक complete list बनके आचुकी है इसमें से आप अपना more selection कर सकते हैं और अपने according keywords को देख सकते हैं तो काफी अच्छा टूल है अगर मैं keyword research की बात करूँ यह जो filters हमने यहां पर लगाए हैं यहां पर इस option में ही जहां पर keyword overview वाला पाट था वहां पर भी आप लगा सकते हैं जैसे मैं एक और example दे देती हूँ जिससे आपको एक भी चीज आपके माइंड में blur ना रहे यानि problem ना हो तो मैंने एक keyword टाइप किया ऐसे आप 3-4 keywords यहां पर type कर सकते हो लेकिन मैं one time में एक ही keyword लेती हूँ उसके बाद में यह keyword आपको लगता है कि इतना summer को नहीं करना simply यहां पर अपनी desirable volume सर्च कर लो जैसे मैं यहां पर select कर देती हूँ कि मुझे at least जो है वो मुझे 10,000 की volume चाहिए तो मैंने 10,000 यहां पर select किया और maximum तो कितना भी हो सकता है यह यहां पर apply हो गया चीके apply होने के आप देख सकते हैं कि 69 तक medium हमारी volume है और उसके बाद में इसी शीट को आप export to CSV कर सकते हो export all का option आप क्लिक कीजिए यह देखिए आपकी sheet जो है यहां पर download हो चुकी है और यह रही आपकी sheet चीक है तो मेरे पास total 11 results आये हैं क्योंकि वो इसी वज़े से आये क्योंकि जो मैंन इसको ठीक भी कर सकते हैं अगर आप और वी जादा कीवर्ड चाते हैं तो आपकी जो filter था उसको अपने कॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं चीक है तो यह देखिए मुझे यहां पर ideas मिल चुके हैं तो इस टूल में देखिए suggestion के साथ में कुछ और इसको देख लेते हैं जैसे में पताऊंगी जिसके लिए आपको next video का वेट करना पड़ेगा तो यह हमारे प्रपोजेशन यहां पर आजाएंगे अगर जो प्रपोजेशन एड हुए है कि इस वर्ड यूज हुआ है या फिर नियर मी वर्ड यूज हुआ है चीक है तो यह सारे प्रपोजेशन के साथ जाएंगे और यहां पर comparison कि digital marketing के साथ अगर किसी वर्ड का comparison है तो यहां पर आजाएंगे तो यहां पर भी आपको कुछ आइडिया जाते हैं तो काफी अच्छा डूल है जिसका आपको यूज जरूर करना चाहिए जब भी आप SEO की कीवर्ड रिसर्च कर रहे हैं और सबसे कि अगर मैं SEMrush और Ubersuggest में compare करूं लेकिन अगर आप इतना जादे क्योंकि SEMrush का जो मन्तली चार्जस हैं जो पेमिंट आपको करनी पड़ेगी उसका पेड वर्जन लेने के लिए वो काफी जाथ एक्सपेंसिव है Ubersuggest की मैंना आपको बताया कि 12 तो 12 तो 12 एक सही अमा है नेक्च वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप इन कीवर्ड में से भी स्ट्रॉंग कीवर्ड का सेलेक्शन कर सकते हैं और क्या कि आपको बेंचमार्क्स रखने हैं बुरा लगेगा ना तो बस यही गलती हम कीवर्ड रिसेर्च के दोरा ना करें इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखीगा क्योंकि इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ एक कीवर्ड के ट्रेंड की जानना कि वो कीवर्ड ट्रेंडिंग है या नहीं कहीं वो आउट करेंगे जानेंगे इसी एक वीडियो में सो जासा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं keywords के trend के बारे में और उसके लिए हम use करेंगे Google Trends Google Trends basically Google का ही एक tool है जो कि हमें ये बताता है कि किसी topic पर किसी keyword पर कैसा trend चल रहा है और आने वाले time में भी कैसा Google का ये खुद का tool है तो हमें काफी accurate result कि ये देता है यहां पर आप worldwide नहीं बलकि country wise भी किसी topic का trend देख सकते हो साथ ही आप India में ये भी देख सकते हो ये particular keyword या फिर ये particular topic किस state में सबसे ज़ादा popular चल रहा है और इसी के साथ-साथ आप दो keywords को यहां पर compare कर सकते हो तो अगर मान लीजे आपके पास keywords बहुत सारे हैं आपको choose करना है कि किस keyword को choose करें तो definitely हम ऐसे keyword को choose करेंगे जिसका trend जादा है या फिर आने वाले time में उसका trend और भी जादा बढ़ेगा तो ये चीज हम कैसे पता लगाएं इसके लिए चलिए चलते हैं Google Trends पर तो सबसे पहले हम आजाते हैं Google Trends पर तो Google Trends आप आप नुमली Google पर भी टाइप कर सकते हैं तो first website यही खुलेगी नहीं तो आप trends.google.com ये website भी यहां पर ये URL भी टाइप करकर आप इस website पर पहुंच सकते हैं जैसे ही मैं ये website ओपन करूँगी तो कुछ इस तरह का हमारा ये interface यहां पर दिखेगा काफी interesting चीज़ा आपको यहां पर दिखेंगी तो इस से पहले मतब इस trend को use करने से पहले हम बात कर लेते हैं एवरग्रीन और fresh keywords के बारे में तह् rights keywords का 춤 होते हैं जो की अभी ala bar nah पॉपुलर है कि कर पहले लोग उनके बारे में बात नहीं करते थे लेकिन अभी ये keywords काफी जादा popular है अभी के time में अपर जिक थायम में जो सकता है 23 ऐं 2023 2023 में अगर आप माली जैसी हो कर रहे हैं तो उस ताइम जो popular keyword चल रहा होगा बहुत ज़ादा hyper होगा वो हमारा fresh keyword होगा और ऐसा keyword जो की पहले भी बहुत ज़ादा popular था अभी भी बहुत ज़ादा popular है और उसकी prediction है कि वो आने वाले टाइम में भी काफी ज़ादा popular रहेगा उन keywords को हम बोलते हैं evergreen keywords ठीक है तो सबसे पहले तुम आपको इसका इंटरफेस दिखा देती हूं तो इस तरह से यहां पर कोई भी search आप topic कर सकते हैं या फिर कोई term यहां पर लिख सकते हैं बेसिकली कोई भी keyword आप यहां पर लिखी है और यह Google Trends आपको यह बतायागा कि उसका trend कैसा रहा है जैसे मैं यहां पर कोई भी keyword जैसे टाइप करती हूँ जैसे मैंने टाइप किया digital marketing digital marketing टाइप करने के बाद यह देखिए इस तरह से एक graph आपके सामने open होगा और आप देख सकते हैं जैसे यह देखिए यहां पर यह range दी हुई है 25 से लेकर 100 याने total 100 तक यह range दी हुई है और यह हमारा graph चल रहा है और यहां पर नीचे यह date दी हुई है अभी यहां पर देख सकते हैं कुछ filters हैं जैसे यह इंडिया की टर्म है आप इसको worldwide भी select कर सकते हैं तो जैसे ही आप location change करेंगे definitely यह graph भी change हो जाएगा और past 12 months का भी data दिखाई दे रहा है आप इसको past 7 days का कर सकते हो past 4 days का कर सकते हो last hour का कर सकते हो ठीक है और past 5 years का भी यह आप data कर सकते हो ठीक है web search है तो अब यहां पर आप web search यानि all over worldwide web पर इसका trend कैसा रहा है image के options में इसका search कैसा रहा है news में कैसा रहा है इस particular term का trend या फिर google shopping के हिसाप से या फिर youtube search के हिसाप से so even youtube के भी trend का analysis आप यहां पर कर सकते हैं क्योंकि मैं जब youtube का course आया था उसमें मैं आपको बताया था कि गूगल trends का हम कैसी यूज कर सकते हैं basically youtube के keywords को judge करने के लिए so यहां पर मैं अभी web search पर click कर देती हूँ and worldwide कर दिया है past 5 years का मैंने यह trend देख लिए मैं इसको वापिस से past 12 months का कर देती हूँ अब यहां पर यह graph हमें कुछ कहना चाहरा है क्या कहना चाहरा है देखिए कि यह जो हमारा keyword था बेसिकली यह कहते हैं कि 50 से ज्यादा अगर आपको ग्राफ जा रहा है तो मतलब हो काफी trending है तो आप देखेंगे डिशन मार्केटिंग का ग्राफ ना कभी 50 से नीचे नी आया यानि यह नीचे गिरेगा यानि इसकी trend थोड़ा सा खतम होगा चीक है तो आप देख सकते हैं कि लेकिन अभी कि अगर मैं बात करूं Google के prediction के against में अगर मैं बात करूं तो काफी trending यह topic चल रहा है चीक है उसके अलावा अगर आप इसको change करना चाहते हैं यहां से कोई भी keyword आ class 10th results एक example मैंने लिया है तो यह देखिए class 10th के result की अगर मैं बात करूं तो यह देखिए इस तरह से इसका trend रहा है और Google के prediction के according की past 12 months के हिसाब से देखा जाए तो यह downfall आएगा यानि जादा trending नहीं है चीक है उसके अलबा past 4 hours की मैं बात करूं क्योंकि देखिए इस तरह स काफी अच्छा हाइक इसका आया था हो सकता है इस ताइम कोई न्यूज आई हो इस तरह से आप एक analysis कर सकते हैं अब बात करते हैं fresh keyword और evergreen keywords को कैसे पहचान है अब जैसे मैं एक fresh keyword का example लेती हूं जैसे कि आप सभी को बता है कि पंजाब में elections चल रहा है तो पंजाब elections मैंने keyword type किया और इसका थोड़ा सा एक analysis देखेंगे अगर past 30 days का है मैं इसको past 12 months का एक बर करके आपको बता देती हूं तो यह देखिए यह keyword इस तरह से पहले trending पे नहीं था लेकिन अभी यह एकदम trending पर आ गया चीक है और इसका downfall तै है क्योंकि यह short term चीज है चीक है बनी हुई है तो भली मैं news की बात करूं भली मैं web search की बात करूं चाहिए मैं ब्लॉक्स की बात करूं इस पर बहुत चर्चा हो रही है तो यह एक ऐसा keyword है देखो मेरे को graph से ही पता चल रहा है कि यह fresh keyword है पहले इसकी कोई इतनी जादा डिमांड नहीं थी इतना जादा ट्रेंड नहीं था अभी यह काफी जादा popular हो गया है चीक है और आने वाल टाइम में इतना जादा popular यह नहीं रहेगा चीक है यह downfall मुझे बता रहा है उसी के साथ ही जैसे मैं एक और एक्जामपल ले लेती हूं जैसे सबको बता है कि पुश्पा मूवी आई थी चीक है तो मैंने पुश्पा यह title type किया और आप देख सकते हैं यह fresh keyword का best example है trend कुछ भी नहीं था कोई भी नहीं टाइप करता था लेकिन यह देखिए अगर मैं बात करूं December की जब मोवी का release या तर इसका ट्रेलर वा आउट हुआ था तब यह trend बहुत ही अच्छा रहा है और definitely a downfall जाएगा तो यह किसका example है एक fresh keyword का example है कि यह keyword अभी hype में है अभी सब पुश्पा सवर्ट करें पुश्पा के songs उसके dialogues उसके memes ठीक है तो यह अभी काफी एक fresh keyword बना हुआ है या पर मैं इसको कह सकते हूं trending topic बना हुआ है लेकिन यह जो fresh keyword है कि यह जादा time तक नहीं रहेगा यह इसकी downfall आजाएगा चीक है तो यह एक example हमने देख लिया उसी के साथ ही अगर मैं evergreen keyword की बात करूँ जैसे की मैं बात करती हूँ SEO की चीक है SEO मैंने यहाँ पर type किया देखिए अब अगर मैं SEO की बात करूँ तो देखिए 50 से मतलब 5 साल पहले मैंने यहाँ पर location यहाँ प पास 5 years कर दिया है तो 5 years से इसका trend जो है वो बढ़ता ही जा रहा है पहले भी trending था और अभी भी यह काभी जदा हाइप में है चीक है इसको prediction पर ना जाएं तो हम देख सकते हैं कि यह एक evergreen topic है पहले भी popular था अभी भी popular है और time के साथ यह और popular होता जाएगा क्योंकि graph इसका और example ले लेते हैं जैसे कि मैं keyword type करती हूं laptop चीक है तो laptop के case में भी आप देख सकते हैं कि 5 years है मैं इसको 12 months करके भी एक बार आपको दिखा देती हूं तो देखिए यह वाला जो keyword है यह देखिए सेम तरीके से रहा है और इसकी demand हमेशा 75 से उपर ही रही है मतलब ट्रेंड इ यह एक evergreen keyword का example हो सकता है so I hope अब आपको थोड़ा साइडिया मिलाओगा कि fresh keyword क्या होता है और evergreen keywords क्या होते हैं अब सवाल आता है कि इन trends को हम use कैसे करेंगे हमारे क्या काम के हैं जब हम SEO कर रहे हैं देखिए SEO में जब भी आपको keyword select कर रहे हैं तो आप यह तो जरूर जाना और तब तक वो out of fashion हो गया यानि out of trend चला गया तो ऐसे में आपको loss हो सकता है क्योंकि आपने इतना efforts दिये होते हैं तो ऐसे में सही keyword को selection करना trend के हिसाब से भी बहुत ज़रूरी है तो यह वह वाली sheet थी जो last time हमने prepare की थी यहां पर हमने keywords हमने जो कुछ अच्छे select किये थे तो जैसे मैं एक-एक keyword को यहां पर put कर देती हूं और मैं देख लेती हूं कि कहीं इनका trend कम तो नहीं हो रहा है या फिर आने वाले time में कम तो नहीं होगा तो देखिए इसका keyword देखिए मैं यह नहीं कह सकती कि बहुत जादा trending यह topic है लेकिन अगर मैं ग्राफ के तरफ नज कर देती हूं क्योंकि मेरे keyword में already location fix है तो आप देखेंगे तो again यहां पर कई बार keyword बहुत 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 नीचे आ गया है और अगर मैं बात करूं अगर past 5 years की तो इसका देखिए थोड़ा सा data यहां पर change हो जाएगा तो again इसमें काफी जादा fluctuations है तो यह तो नहीं कह सकती क यह keyword जो है out of trend जाएगा वैसे ही मैं एक दूसरा keyword भी यहां पर put कर देती हूं मेरा जो मैंने यहां पर select किया था तो यह देखिए इसका भी कुछ इसी तरह से यहां पर data देख रहा है इसको भी मैं 12 months में select करके एक बार देख लेते हूं तो 12 months के साब से कभी यह बहुत ज़ तो इसलिए मैंने क्या किया मेरा जो 2 important keywords थे उनको मैंने क्या किया यहां पर एक दूसरे से compare कर वाया तो यह देखिए अगर आप से कोई पूचे कि ब्लु वाला ब्लु वाला मतला इस वान जो हमारा second वाला keyword था और यह हमारा first वाला keyword था इसमें से किस को select करना चाहिए तो graph थोड़ा से सबने यह थोड़ा बहुत geometry बड़ा है graph सबने पड़े हैं अपने school में so थोड़ा सा मुझे concept से बताइए logic से बताइए कि कौनसे keyword को मुझे लेना चाहिए कौनसे keywords को मुझे choose करना चाहिए so यह वाला keyword है that is red red से जो mark हो गया देख सकते है आप तो red वाले की comparison की बात हो रही है तो अगर मालीजे ऐसा कोई है जिसे दो मेरे primary keywords हागे तो मुझे कही जिगा पर एक ही primary keyword की ज़रोत होगी तो ऐसे मैं home cleaning services Delhi लूँगी ना कि मैं housekeeping services in Delhi लूँगी तो यह एक बहुत ही अच्छा टूल है जिसका अगर आपको पता है सही डंग से तो आप इसक लिए शेयर भी कर सकते हैं different different platform पर और इसको मैं यहाँ पर download भी कर सकती हूं .csv file में चीक है तो इसको जब आप open करेंगे तो इसका data यहाँ पर download भी हो सकता है चीक है तो यह हमारा एक analysis था यह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो topic है यह obviously Delhi में ही बहुत जादा popular है लेक लोकेशन को तो इमर को country wise भी बता देगा तो country wise Angola country में बहुत साथा popular है Bangladesh में Pakistan में बहुत साथा popular trending चल रहा है Brazil में Vietnam में चीक है यह यहाँ पर आपको काफी सारे ideas मिल जाएंगे trend का पता चल जाएगा और जो भी अगर आप किसी particular country के लिए काम कर रहे हैं तो वहाँ सारी country और आप उसके according अपना analysis कर सकते हो तो यह था हमारा complete tutorial of Google Trends इतने सारे keywords अभी तक हम ढूण चुके हैं लेकिन उन keywords में से best keywords चूज कैसे करना है यह जानेंगे हम आज की इस वीडियो में आज की इस वीडियो में basically हम बात करेंगे कि किस तरह से अभी तक जो हमने research करके keywords निकाले हैं उन में से भी किस keyword को क्या priority पर रखना है कौन से keyword को choose करना है क्योंकि जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ कि keywords on page SEO का base है तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में हम select करने वाले हैं बेस्ट keyword जो अभी तक हमने keyword research की है प्रिवेस अगर वीडियो नहीं देखी आपने तो description box से playlist का link मिल जाएगा जहां पर आप प्रिवेस वीडियो देख सकते हो जहां पर हमने tools का use करक Google Ads keyword planner का use करके trends का use करके काफी सारे keywords निकाले हैं उन्ही keywords में से आप मैं आपको यह बताने वाली हूं कैसे आप best keyword का use करेंगे देखिए हर किसी का एक अपना perspective होता है मैं आपके साथ अपना perspective शेयर करूंगी और इस वीडियो के बाद मैं मैं आपके लिए लेकर आने वाली एक live project पर मैं आपको काम करके दिखाऊंगी कि कैसे आपको इसके लिए keyword research करनी चाहिए जिसमें आप practical knowledge grab करेंगे तो चलिए फिर अभी हम उस sheet पर चलते हैं जहां पर हमने बहुत सारे keywords research की थी जहां पर हमने keywords बहुत सारे निकाले थे analysis किया था तो चलिए फिर उस sheet को देख है अब total जैसे मतलब basically जो हमारा theme था मेरी service थी वो house cleaning services थी और हमारी targeted location डेली थी चीक है तो यहां पर total आप देख सकते हैं तो approximately 31 30 के आसपास keywords निकले हैं लेकिन ये बात आपको भी मैं बहुत बार बता चुकी हूँ कि एक साथ 31 keywords पर काम नहीं कर सकते हैं तो अभी मेरा target रह policy अपनानी चाहिए देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर मान लीजिए final आपके पास keywords निकले हैं 10 keywords ठीक है तो 10 में से आप क्या कम करोगे ठीक है तो वही आपके selected keywords हो अब यहां पर सवाल आता है कि मैं volume को consider करूं या फिर मैं competition को consider करूं क्योंकि अगर मैं competition को consider करती अगर मैं competition को consider करती हूं तो मेरा सबसे मुझे keywords यह वाला लेना चाहिए housekeeping services in South Delhi and best housekeeping services in Delhi मुझे यह दो keywords लेने चाहिए ठीक है लेगिन अगर यही मैं benchmark बनाती हूं मेरी volume को तो मेरी highest volume के हिसाब से मेरा keyword best keyword होना चाहिए home cleaning services Delhi and housekeeping services in Delhi अब यहां पर सवाल आता है कि मैं कौन से keyword को इसका हम कैसे analysis करेंगे सबसे पहले ना आप volume और competition को छोड़िये और आप सबसे पहले इन में से जो भी ऐसे keywords हैं जिसमें आपको थोड़ा सा भी doubt है कि यह keyword मेरी service से related या मेरे business से related नहीं है उसको आप अलग कर दीजेए चीक है चलिए तो यह सबसे पहले मैं काम कर लेती हू चीक है मैं थोड़ा से जूम कर देती हूं जिससे आप अच्छे से देख पाएं तो सबसे पहले है home cleaning services Delhi definitely मेरे business से related है next मेरा keyword है housekeeping services in Delhi तो definitely यह भी मेरे housekeeping house cleaning मेरे service से related है लेकिन यह चीज़ ना आप थोड़ा सा अपने काइन से भी confirm कर सकते हैं कि housekeeping service भी हमारा part है या नहीं क्यो उनों ही हमारे services हम deliver करते हैं तो आप इसको consider कर सकते हो अब next हमारा keyword है house cleaning services in Delhi तो देखिए home house तो यह LSI हो गया तो मैं इसको consider कर रहे हूं housekeeping services in Delhi NCR तो यह भी अगर NCR complete NCR में चैसे डेली एक पूरा शहर हो गया तो शहर के बाद जो NCR वाला एरिया जिसे नॉड़ा हो गया मेरे काम का नहीं है तो अभी मैं assume करके चल रही हूं कि यह keyword मेरे काम का है कि डेली NCR almost same ही है ठीक है so housekeeping company in Delhi आप देखिए यहां पर यह housekeeping company है अब देखिए अगर यही चीज़ अगर digital marketing के case में होती तो digital marketing की अगर मैं training दे रही हूं को दे रही हूं तो ऐसे case में मैं digital marketing company को नही कंसिडर करती उसका कारिन यही होता कि digital marketing company का मतलब होता है वो company जो कि digital marketing की services provide कर रही है और digital marketing training यह digital marketing course का मतलब होता है coaching से यानि training से ठीक है so मैं उस case में consider नहीं करती लेकिन यहां पर मुझे पता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो मैं इस keyword को भी consider करूंगी मतलब डाउटिंग क है लेकिन वह negligible है डाउट का केस ऐसे कि ब्लागिंग टॉपिक हो सकता है नेक्स्ट है home cleaning services in Delhi NCR तो यह भी कीवर्ड होगा housekeeping services in South Delhi professional home cleaning यह सारे जो भी मेरे listing websites हैं जैसे मैं जस्टाइल की बात करूं या फिर कोई ऐसी website जहां पर different companies यहां पर listed होती है उसके लिए keyword हो सकता है लेकिन housekeeping companies मेरे लिए नहीं है keyword तो एक बार मैं doubting case को रखते हुए इसको मैं यहां पर delete कर देती हूं चीक है next है हमारा best housekeeping services in Delhi house cleaning services in Delhi NCR best housekeeping services in Delhi corporate housekeeping services, house standardization, top housekeeping companies Delhi अब यहां पर यह भी blogging topic हो सकता है तो मेरे पास already बहुत सारे topics है तो मैं इसको हटा देती हूं अब house cleaning Delhi house cleaning Delhi यह दो बार आ चुक है तो मैं दोनों को एक बार हटा देती हूं चीक है क्योंकि यहां पर companies का services का कोई भी link नहीं है तो यह मैंने अब 28 कर दिये देखिए इस logic के साथ आप चलेंगे तो हो सकता है आपके niche के according यहीं पर ही आपके keywords आदे ही रह जाए चीक है अब यहां पर next time consideration किसको करेंगे कि combination of keywords अब मैं ऐसे keywords को अठाने की कोशिश करूंगी जिसमें जो भी words यूज हुए है वो already मेरे किसी keyword में आ चुके है एक्जाम्पल से समझेगा हो सकता है थो रह से complicated आपको लगे जैसे home cleaning services Delhi next मेरा है housekeeping services in Delhi तो इन दोनों में क्या difference है housekeeping का या यह नया word एड़ हुआ है लेकिन यहां पर आप देखेंगे house cleaning services in Delhi तो देखिए house इस keyword में आ गया है और जो cleaning है वो इस keyword में आ गया है तो इसी लिए इस keyword को मैं यहां से अटाना चाहूंगी complete मैंने डिलीट कर दिया क्योंकि यह words already दो keywords में repeat हो चुके housekeeping services in Delhi NCR, NCR word नया है तो इसलिए मैं इसको कंसिडर करूँगी housekeeping company in Delhi तो company नया word आया है इसलिए मैं इसको कंसिडर करूँगी housekeeping company in Delhi NCR अब आप खुद के logic से सुर्चिए क्या मुझे keyword हटाना चाहिए या नहीं देखिए तोड़ा सा logic लगाई है housekeeping मेरे इन तीनों keyword में आ रहा है company मेरे इस keyword में आ रहा है डेली NCR मेरे इस वाले keyword में आ रहा है तो definitely मुझे इसको अटाना चाहिए क्योंकि इसमें वो words यूज हो रहे हैं जो कि already मेरे पहले वाले keywords में आ चुके हैं अब next आप देखेंगे best housekeeping company in Delhi तो best word आ रहा है तो नया word है तो मैं इसको use करूँगी home cleaning services कि already मेरा इस वाले keyword में आ चुका है तो इस वाले keyword को भी मुझे हटाना पड़ेगा वही logic यूज करना है क्योंकि इसमें जो keywords words यूज हो रहे हैं वो मेरे already पहले वाले keywords में हो चुके हैं चीके next आता हाउसकीपिंग सर्विसेस इन साउट डेली तो साउट डेली नया keyword है मैं है सारे keywords हटाऊंगी जैसे housekeeping Delhi दोनों ही words यहां पर आ चुके हैं आप points अमझिए कि यहां पर ऐसा keyword नहीं लेना जो already किसी दो keywords में तीन keywords में repeat हो चुका है हाउस क्लीनिग सर्विसेज इन डेली तो डीप नया word है तो मैं इसको consider करूंगी और रहां साउट डेली चारी ही वर्ड चारा ही वर्ड सालरी पहले आ चुका है हॉसकीपिंग सर्विसेज उन साउट डेली यह भी पहले आ चुका है हाउस कीपिंग इन डेली इसको भी हाटा दूंगी होँं डीप क्लीनिग अब देखें होम भी पहले आ चुक है यह कीवर्ड छो है पहले ही रिपीट हो चुक है तो यह वाला वर्ड भी हट गया इधर भी क्योंगी बस्ट भी आचुकाया और स्क्रीपिंग भी अब यह 10 वाले में देखेंगे और 11 में देखेंगे सानिटाइजिंग नया वर्ड आया अब थोड़ा सा फोकस कीजिए कि मेरे जो पहले अराउंड 28 के असपास कीवर्ड से वह अब 11 ही कीवर्ड रह गए हैं ठोड़ा सा ध्यान दीजिए और सारे के सारे एक कीवर्ड है जिस पर 590 वॉल्यूम है एक पर 480 है लेकिन उस पर तो से कॉम्पेटिशन कम है अब यहां पर आप अपने टार्गेट के इन 11 में से कीवर्ड सेलेक कर सकते हैं लेकिन अगर आप जैसे यह 23 वाले वॉल्यूम वाले मतलम इसमें और भी कम करने की कोशिश करूंगी यह यह 23 वालियूम वाले हैं, मैं इसको जैसे एक बार डिलीट कर देती हूं, क्योंकि वालियूम काफी कम है, चीके, तो यहां से आप देखेंगे, तो यह कीवर्ड में कंसिडर कर सकती हूं, उसमें भी, जैसे मैं दो कीवर्ड चूज कर लूँगी, मेरे प्राइमरी कीवर्ड क कीवर्ड में कंसिडर कर लिया है, तो यह मैंने जो तरीका बताया, यह मेरा तरीका है, आप चाहें, तो इसको कुछ और स्टाइल में, कॉम्पटिशन को बेस रखें, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, अब देखिए, अगर कोई मुझ से बूछ दाने कि इन में से बेस्ट की आपका जवाब अलग हो, आपका जवाब अलग हो, वैसे एक साथ तो हम बहुत सारे आठों कीवर्ड पर काम नहीं कर सकते, इसमें से भी हम कुछ सलेक करेंगे, जैसे मैंने दो प्राइमरी कर लिए, बाकी मेरे सेकंडरी कीवर्ड हो गए, प्राइमरी को कब रखना है, सेक एक स्ट्रॉंग कीवर्ड को सलेक करने का तरीका, लेकिन इसके बाद भी मैं आपको एक और बेंचमार्क बताऊंगी, वो होगा ट्रेंड, कि कोई कीवर्ड कितना ट्रेंडिंग है, ये भी हमारा बेसे रहेगा कि किस तरह से आपको कीवर्ड सलेक करने हैं, सो मेक शूर जो प्राइमरी कीवर्ड का यूज करना है, तो अब वो कैसे करना है, क्या करना है, वो हम जानेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, सो मेक शूर आप चानल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे एक भी वीडियो मिस ना हो As I've promised कि मैं आप लोगों के लिए ज़रूर एक कीवर्ड रिसर्च का प्रजेक्ट लेकर आऊंगी, तो आज की इस वीडियो में हम किसी हाइपर थर्टिकल प्रजेक्ट पर एक कीवर्ड रिसर्च करने वाले हैं, तो वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ, एक थोड़ा सा लंबा तरीका है, एक बहुत ही शॉर्टकर तरीका है, तो जो लॉंकर तरीका है, उसमें मैंने सबसे पहले Google AdWords का यूज लिया है, और उसके बाद मैं मैंने यूज दिया है Ubersuggest का, और जो शॉर्टर तरीका है, उसमें आप डिरेकली Ubersuggest का यूज कर सकत हैं, तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, और एंड तक वीडियो देखना थोड़ी से लंबी होगी, लेकिन क्योंकि पूरा मेर को प्रोजेक्ट आपको करके दिखाना था, तो इसमें थोड़ी से वीडियो लंबी बनी है, तो एंड तक बने रहना, ओक करते हैं, एक प्राक्टिकल मैं का हाइपोथरिटिकल प्रोजेक्ट ले रही हूँ, जिस पर हम काम करेंगे, और बिल्कुल जैसे, step by step, मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम keyword research करते हैं SEO के लिए, और फिर इन ही keywords को use करके, हम अपनी website को on-page SEO करेंगे, तो जब on-page करेंगे, तो अगर आपने keyword research सही से नहीं की, सही keywords नहीं निकाले, अगर आपने गलत keywords निकाले, तो आपका पूरा on-page SEO खराब हो जाता है, और on-page एक बहुत important part होता है, किसी भी SEO का, तो इसी दिए हम make sure करते हैं कि हमारी website की keyword research पर जाधा time लगे, अच्छे से focus करके, हम अच्छे-च्छे keywords उसके लिए निकाले, जिससे हमें अच्छी reach मिले, तो यहां पर जो मैंने आपके लिए एक project लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ, यह मैंने एक थोड़ा hypothetical project लिया है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जाधा से जाधा type की, आप variety of projects पर ध्यान दें, तब ही आपके practice यानि online platform नहीं है, website है, इसकी definitely तभी हम SEO कर रहे हैं, लेकिन उनका जो trade होता है, यानि dealing बगरा जो होती है, वो offline ही होती है, उसके अलावा इनका जो product या service type है, वो है second hand cars, यानि जो used cars होती है, वो है, और location अगर मैं बात करूँ, तो यह चाहते हैं, कि pan India, यानि all over India में, यह यह चाहेंगे, कि all over India से, इनकी SEO ranking अच्छी हो, तो यहां पर location का हमें specific ध्यान रखना है, कि जैसे पहले मैंने जो आपको keywords कराया थे, mostly उनमें कोई city added था, यहां पर all over India, यानि अब जो हमारा span है, location है, वो बढ़ चुकी है, तो यहां के लिए में खास करके, कुछ जादा ही फोकस करके हमें keyword research करने पड़ेगी, website जो है, तो जैसे मैंने बोला hypothetical, यह एक project में ले रही हूं, तो www.exvisor.com इनकी website है, चीक है, हम मान के चल रहे हैं, वैसे इसका कोई काम आएगा नहीं, क्योंकि हमें keyword research ही कर रहे हैं, so offline trade है, second hand cards है, और pan India, यानि all over India की location हमें ध्यान में र जंदी process होगा, लेकिन I'm assuring you कि इस तरह से keyword research करने पर आपको 100% result मिलेंगे, और काफी effective यह तरीका है, लेकिन मैं समझ सकती हूँ, अगर आपकी website पर मान लीजे, 100 pages है, 200 pages है, 1000 pages है, तो ऐसे में हम हर page के लिए, हर web page के लिए इतना time नहीं दे पाएंगे, तो इसलिए मैं आप लूँगी Google AdWords की, फिर मैं जाओंगी paid tool की तरफ और फिर हम brainstorming करेंगे, और फिर हम finalize करेंगे अपने keywords को, और जो shortcut तरीका है, उसमें सीधा में paid tool की help लेने वाली हो, और mostly अभी तक आपने जो देखा होगा, सुना होगा, वो अपने shortcut तरीका ही सुना होगा, तो इसी वीड वीडियो में मैं आपको दोनों तरीके बताने वाली हो, तो वीडियो को end तक बने रहिएगा, एक भी पार्ट मिसमत करना क्योंकि completely practically मैं आपको करवाने वाली हो, और अगर possible हो, तो साथ-साथ मेरे साथा keyword research करो, कोई भी आप ये project भी आप में में रख सकते हो, नहीं तो सबसे पहले मैं आपको तरीका बताया था, क्या तरीका बताओ, याद करो, सबसे पहले क्या करते हैं keyword research में, सबसे पहले हम करते हैं हमारी brainstorming, यानि थोड़ा सा दिमाग लगा कि सिर्फ अपने brain का use करके, mind का use करके, हम ये देखते हैं कि क्या इस particular business के लिए keywords निकल सकते हैं, मैं मान के चाहिए हूँ कि एक ही one page website है मेरे client की और इन के लिए मुझे keyword research करनी है, चीक है, चीक है, so second end cards है, Pan India में है, offline trade होता है, तो सबसे पहले तो है, Excel sheet बना लेते हैं, फिर हम करते हैं brainstorming, तो फ़ली Excel sheet बना लो, Google sheet बना लो, मैं prefer करती हूँ Excel sheet, ठीक है, so एक blank मैंने पर सबसे पहले तो हम दे देते हैं हमारा keyword, चीक है, so यह हमने लिख दिया keyword, keyword ले लिया है, keyword के बाद में हम यहाँ पर volume लिखेंगे, volume के बाद में हम लिखेंगे competition, चीक है, वैसे मैं आपको बताया कि Google AdWords की help लेने वाली हूँ, तो उसमें तो definitely CSV file download हो जाएगी, तो उसको email को यहाँ पर sync करना रहेगा, export करना रहेगा, चीक है, चीक है, एक बार यह हमने बना देते हैं, वैसे हम obviously आपको बताया, longer तरीका भी करेंगे, तो उसमें मैं AdWords की help लोगी, चीक है, चीक है, अब थोड़ी सी brainstorming करते हैं, चीक है, बिजनस आपको समझ में आगया, आप च कीवर्ड हो सकते हैं, चीक है, सबसे पहले तो simply second hand cars, चीक है, ये keyword हो सकता है, second hand cars को और क्या बोला जाता है, चीक है, सोचिए, इनको बोला जाता है used cars, चीक है, अब second hand cars, used cars, लेकिन मेरी location जो है वो India है, all over India है, तो मैं इसमें India भी word एक बार add कर देती हूं, चीक है, अब यह कीवर्ड रिसर्च कर रही हो, तो इसमें जो major cities है, जैसे की, for example, this particular service in Delhi, तो वो डेली तो इंडिया का पार्ट है, तो क्या हम डेली ऐसे keywords को, जिनमें डेली वर्ड आया है, क्या हम उनको consider करेंगे, एक काम करते हैं, इसका जवाबना है, मैं आपको वीडियो के बीच में ही तो वीडियो को end तक देखना, एक भी पार्ट में समत करना, चीक है, जी, so second hand cars India मैंने कर दिया, used cars कर दिया, और अपन क्या बोल सकते हैं second hand cars को, वो अपन जैसे brainstorming करेंगे ना तब भी निकलाएगा, तो second hand cars India, used cars in India, मैं एक बार ये keywords यहाँ पर लिख देती हूँ, चीक है, so यह तो मेरा एक main keyword हो गया, अब मैं इनके अंदर कुछ modifiers जोड़ूँगी, modifiers क्या होता है, मैं अलड़ी बता चुकी हूँ, जैसे कुछ extra ऐसे word, जो कि मेरे keyword को और enhance करते हैं, जैसे कि best second hand cars website in India, या फिर best second hand cars platform in India, best word use कर लिया, उसके अलावा मैंने by word use कर लिया, कि by second hand cars India, इस तरह का मैं keyword डाल सकती हूँ, जैसे कुछ मेरे modifiers होंगे, और modifiers को मैं अपने जो main, जो मेरा root keyword है, उसके साथ मैं मैं add कर दूँगी, जैसे मेरे कुछ अभी keywords की जो यहाँ पर list है, बड़ी होती जाएगी, जैसे जैसे, जैसे ये used car के साथ भी मैं दोनों ही modifiers लगा देत तो आप देखेंगे, तो देखेंगे, अभी मेरे पास total 6 keywords निकला है, कोई बात नहीं, अभी हम और brainstorm करेंगे, कि second hand cars in India, used cars in India, and in भी आप लगा सकते हैं, इन हटाके भी देख सकते हैं, by second hand cars in India, best used cars in India, by used cars in India, ठीक है, so अब मैं थोड़ा से चलती हूँ, Google के लिए मैं सबसे पहले incognito mode खोल रही हूँ, जिससे मेरी search history से या फर कैसे भी, कुछ भी inspired ना हो मेरी location से, so मैं यहाँ पर simple, मैंने Google open कर लिया है, अब हम यहाँ पर हमारा main keyword है, वो यहाँ पर पुट करेंगे, ठीक है, so second hand cars in India, इसको मैं कर लेती हूँ, copy, और Google पर इसको करती हूँ, search, ठीक रखके रखो और देखो, second hand cars in Delhi आ रहा है, cars 24 तो यह तो हमारे definitely navigational keyword हो जाएगा, second hand cars OLX यह भी एक navigational keyword है, जिसमें audience को पता है कि उसे इस particular website पर जाना है, second hand car देखो, car देखो भी एक website है, brand name है, तो again यह navigation की used cars for sale, यह मैरे को एक keyword मिल रहा है, और यहाँ पर basically मैरे को एक keyword नही बलकि मुझे एक modifier मिल चुका है, that is for sale, चीक है, so जैसे used car for sale in India तो और उसके अलावा मैं यहाँ पर कर सकती हूँ, second hand cars for sale, मैं यहाँ पर सिर्फ यह अपना modifier जोड़ दूँगी, कि second hand cars for sale in India या फिर in India, चीक है, और देखते हैं, क्या हमें कुछ ideas मिल रहे हैं, second hand cars in Delhi, used cars in Delhi, N CR, used cars, cars for sale, चीक है, यह मिल गया, what is the best website, अब यहाँ कुछ questions यहाँ है, what is the best website to buy used car, यहाँ मेरी website नहीं है, मेरा business है, so, चीक है, second hand, यह सारी चीज़े हैं, अब मैं इसी में ही, जैसे मैं आपको कुछ ideas बताया थे, जैसे मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, used cars, और मैं लिखा India ठीक है, मैं वापस जाओंगी, मैं जूम कर देती हूँ, तो आपको दिख जाएगा, वापस जाओंगी, इस पेस को अटाओंगी, और यहाँ पर मैं लगाँगी, अंडर स्कोर, तो अंडर स्कोर से क्या हुआ, यह जो मेरे पाटिकोर बीच वाले words थे, वो उपन हो गए है जैसे use car apps in India, use car price in India, अब देखिए, यहाँ पर अगर कोई person price पूछ रहा है, कि use car price, तो कहीं ना कहीं, मैं इसको एक commercial keyword की तरह consider कर सकती हूँ, और commercial keywords को definitely हमें consider करना है, क्योंकि यहाँ पर हमारी audience का जो intent है, यानि इसका जो intention है, वो कुछ ना कुछ खरीदने का है, तो use car price in India को मैं एक बार consider कर सकती हूँ, चीक है जी, तो यह मैं इसको copy करके, और major sheet है, उसको बस भरते जाना है, चीक है, और देख लेते हैं, और क्या मुझे दिखा रहा है, वापस चल लेते हैं हमारे back, okay, so used car and वापस मैं लिख देती हूँ, यहाँ पर India, चीक है देखिए, यहाँ यहाँ पर again underscore लगा दिया, app आ गई, price in India आ गई, online आ गया, used cars for sale in India, क्या यह मैंने कीवर्ड ले लिया है, देख लेते हैं, so used cars for sale in India, definitely मैं यह कीवर्ड ले चुकी हूँ, चीक है, अभी तक बेखिए, अभी तक हम सिर्भ ब्रेंस्ट्रोमिं कर रहे हैं, अभी मैं किसी भी app क यूज नहीं कर रहे हूं, किसी भी app का यूज नहीं कर रहे हूं, चीक है, तो ध्यान दीजेगा थोड़ा सा, अभ इसी पर ही मैं स्क्रोल डाउन करूंगे, तो यहाँ पर भी कुछ keywords मिल रहे हैं, जैसे, car वाले car देखो, OLX, यह सारे navigation keyword होगे, buy second hand car online, so यह जो है, यह तो म I used cars in India, चीक है, so अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर scroll down करेंगे, और जो और websites है, चीक है, उनको consider करोगे, तो इन्होंने क्या keywords यूज किये हैं, इनका थोड़ा सा title देख लो, URL देख लो, title देख लो, कि second hand cars in India, इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है, उसके used cars online है, used cars online है, used cars for sale, second hand cars for sale, मैंने यह ले चुकी हूँ, देख लेते हैं, second hand cars for sale, यह मैंने नहीं दिया है, second hand cars for sale, हां जी, यह मैं ले चुकी हूँ, keyword, और देख लेते हैं, क्या कुछ और ideas मिल रहे हैं, चीक है, so what is the best used cars to buy in India, website, best way to buy used cars, अब जब आप अपने basically forums दिखेंग जो अपने questions आप create करेंगे, उनका answers देखेंगे, यह हम off page में जादा करेंगे, so best way क्या है used cars को खरीदने का, तो वहाँ पर आप कैसे ही अपना website का submission करेंगे, वह सारी चीज़े हम off page में करेंगे, चीक है, so यह उसके लिए एक बार मैं छोड़ देती हूँ, बढ़ यहां से अगेन आपको ideas दे सकते हैं, चीक है, so यहां पर मुझे अभी जो मैंने brainstorming कियो, उसके according मुझे लगता है ठीक है, अब हम थोड़ा tool की help लेते हैं, चीक है, so यहां पर मेरा जो first step है, वो थोड़ा सा खतम होता है, चीक है, and जो brainstorming है, वो हमने अच्छे से की, अब और आपको time देना है, मुझे तो यह video create करनी है, इसलिए मैं आपके लिए थोड़ा से जल्दी-चल्दी कर रहे हूं, नई, तो अगर हम अच्छे से किसी website की, especially one page की website होती है, उसमें हमें काफी time लगता है, एक-दो दिन भी लग जाते हैं, कई बार, चीक है, पूरा-पूरा द चाहिए, तो आप यहां से video को skip कर सकते हैं, और सीधा थोड़ा आगे, जहां पर मैं pay tool के help लेने वाली हूं, pay tool मैं uber suggest की लेने वाली हूं यहां पर, तो वहां पर आप जा सकते हैं, डिरेक्ट, इसके बाद में आप डिरेक्ट वहां पर जा सकते हैं, लेकिन अगर किसी को तरहा मैंतर देखना है, क्योंकि आपको नहीं पता किस तरह का आपके पास product आता है, किस तरह का business आता है, तो दोनों ही तरीके कर सीख लो, चीक है, नहीं, अगर shortcut तरीका देखना है, तो skip कर सकते हो, थोड़ी सी आगे जा सकते हो, मतलब वीडियो में है, चीक है, चीक है, च इसका पूरा tutorial में आपके लिए ला आचुकी हूँ, नहीं वीडियो देखी, description से playlist का लिंक उठालो, playlist में एक-एक वीडियो है, एक भी वीडियो में सोई हो, उसको दुबारा से देखो, चीक है, क्योंकि एक भी चीज नहीं छोड़ने है, बहुत जादा competition है, चीक है, तो make sure कि आप एक भी चीज मिसना करें, चीक है, so discover new keywords, यहाँ पर हमें click करना है, click करेंगे, अब हम यहाँ पर हमारे जो root keywords है, उनको put करना शुरू करेंगे, चीक है, so जैसे second hand cards India, इसको मैं यहाँ पर copy कर लेती हूँ, और यहाँ पर मैं इसको search कर लेती हूँ, चीक है, अब location है न, वो बहुत बड़ी है, यानि वास्ट है, all over India को हम cover कर रहे है, इसी जगह, अगर मैं एक city की बात कर रही होती, जैसे Jodhpur की या फिर सिर्फ Delhi की, तो ऐसी situation में, मैं, जो कम volume वाले भी keywords है उनको भी consider कर लेती, लेकिन, अभी मेरी location बढ़ चुकी है, तो थोड़ा से ध volume अच्छी खासी हो, क्योंकि ऐसे अगर हम एक एक keyword की, एक बड़ी कम volume भी है, जिनकी उनको भी हम focus करते रह जाएंगे, तो ऐसे हमें बहुत टाइम लग जाएगा, और मुझे ऐसा लगता है, सारा आपका जो time budget है, क्योंकि देखिए, जिटन मार्केटिंग में, जितना money important ह उससे भी साथा time important है, तो आपका time budget है वो आपका खतम हो जाएगा, तो इसलिए make sure कि आप जब भी आपकी location वास्त हो, अभी जैसे location वास्त है इसमें, ऐसे में हम क्या धियान रखेंगे, कि हमारे जो कम volume वाले keywords है, उनको हम एक लोड़ करते हैं, चीक है, अब हमें सबसे यह simple सा कि अगर कोई person new york में भी बैठा है, और वो type कर रहा है second hand cards in India, तो definitely उसको कहा service चाहिए, इंडिया में ही चाहिए, तो क्यों ना हम इसको all location select करें, तो easily मैंने इसको all location किया है, और second hand cards India, यह मैंने select किया है, तो total आप देखेंगे, तो 3533 keyword ideas आ रहे हैं, आप देखो मैं मैंने जो इतनी बड़ी list निका ली है, अगर सब की मैं इतने 3-3,000 keyword देखने लगूं, तो मेरे पास तो बिल्कुल भी time नहीं बचेगा, तो इसलिए अम में यहां पर कुछ filters लगाऊंगी, अभी कुछ भी आपको keywords में नहीं जाना है, अभी आपको filters नहीं देना है, तो मैं कोहत जादा यहां पर लोग हैं, चीक है, तो अगें आप यह चीज थोड़ा सा अपनी strategy के according प्लान कर सकते हैं, यह definitely आपके नीश के according होगा, कि आपके business का जो नीश है, कि second-end cards में, used cards में, कितने हमारे competitors हैं, चीक है, तो इसलिए मैं भी, यह जो मेरा नीश है, इसमें जाद 24 के भी कुछ होंगे, तो मुझे navigational keywords तो consider करने ही नहीं है, until and unless कोई special case ना हो, मैं navigational को use नहीं करूंगी, तो इसलिए बहुत अच्छा option है कि keyword option में जाओ, और यहां पर वो keywords आपको select करने हैं, जिसमें does not contain, ऐसा keyword देना है, जिसमें यह words ना हो, क्या नहीं हो, OLX ना हो, चीक ह एक और filter लगा देती हूं, चीक है, keyword again does not contain, तो मैं यहां पर लगा देती हूं, cars 24, चीक है, cars 24 को मैंने कर दिया, अपला है, चीक है, अब जहां जा अगर cars 24 है, तो वो भी keyword यहां से हट जाएगा, चीक है, यह देखो, अब मेरे keywords यहां पर कुछ हो गए, चीक है, देख सकते ह हैं आप यहां पर, और इसमें से मैं scroll down करके, आप अपने according जो filters हैं, उनको देख सकते हो, used cars, बेंग लौर, चीक है, अब अगर आप यहां पर थोड़ा सा इंडिया वर्ड पर focus करना चाहते हैं, तो मैं यहां पर क्या करूंगी, simply एक और filter लगा दूँगी, जिसमें मैं keyword प यहां पर मेरे कुछ keywords आ गएं, और इनको चाहें, तो आप थोड़ा सा optimize कर सकते हैं, चीक है, तो यहां पर यह इतनी location आ रही है, चीक है, तो मैं इसको अब यहां पर download कर लूँगी, चीक है, डाउनलोड करने के लिए .csv file में कर लूँगी, जिससे कि मैं इसको अपनी Excel में export कर पाऊं, अब देखिए, यह मेरी sheet यहां पर open हो चुकी है, और मैं आपको बताऊं, तो approximately 200 से भी जादा मुझे keywords निकले हैं, चीक है, तो अब इसमें से जो बिना काम की चीज है ना, उनको एक बार हटा देते हैं, तो थोड़ा सा समझना मेरी sheet को आसान हो, चीक है, तो ज इसके अलावा, currency तो मेरा भी किसी काम की है ही नहीं, चीक है, average three month, three month changes, yoy changes, यह इनको मैंने कर दिया है, अब इनको थोड़ा सा में expand कर देते हूं, जिससे मेरे को थोड़ा keywords जो है, समझ में आ जाएं, चीक है, average monthly searches है, यह पहने में इनको हटा दिया था, okay, so यह मेरे कुछ keywords आ चुके है, यह मेरे every month searches, यानि मेरी volume है, तो इसको मैं volume ही लिख देती हूं, जिससे आप confused ना हो, competition है, competition की index value है, चीक है, अब यहाँ पर क्या करना है, इन सब को पहले sorting कर दो, sorting करने के लिए इस पर select करो, यह इसको पूरे को select करो, यह यहाँ पर देख रहा है, यह आपर पूरा select करो, shift, paste down, and इन सब को कर दो, delete, चीक है, अब देखो मेरे कितने रहे गए, 112, और मतलब करीब 100 क्या सपास मेरे जोगी keywords हैं, यह रहे गए, चीक है, अब यहाँ पर ना, थोड़ा सा भ्यान दो, तो यहाँ पर देखो कि, Dodge Challenger, and this Audi Q5, चीक है, Porsche, यह सारे words भी आ रहे और वो filter में, क्या मैं लिखूंगी, कि मेरे जो contains है, और contain होना चाहिए, car, क्योंकि मैं basically किसमें deal कर रहे हूं, car में deal कर रहे हूं, यह मैंने apply कर दिया, तो मेरे keywords और कम हो जाएंगे, कुछ ना कुछ, ठीक है, यहाँ पर मैंने इनको थोड़ा all कर दिया, और अब मैं download कर ले इसलिए यह वाली एक और शीड डाउनलोड कर दिया, यह इस वाली को तो बिल्कुल हटा देती हूं, अब मेरे काम की नहीं है, इसको मैं don't save कर देती हूं, और वापस आजाती हूं, और इसको कर देती हूं, ओपन, चीक है, again, same step, बोर तो नहीं हो रहे हो, चलिए, यह कर देती हूं, और यह मैंने दिलिट कर दिया, चीक है, यह वापस आ गए है, अब आपस एग बाशल्टिं कर लेते हैं, सञजर्ट करना बीए संप्ली यह कलिक करना है, पूरी इसको कॉल्म को छीलाए करना है कि विज्ञर्ट करना है, सौर्ट कर मैं यह समालेस्ट करना है, करेंगे डिलेट ओके जी डिलीट हो गया है अब ही जो यह मैंने कीवर्स निकाले ना इन में से मैं वह कीवर्स अटाऊंगी जो कि मेरे काम के नहीं है जैसे आप देखेंगे तो कार्श 24 यह आ गया है उसके अलावा कार वैल्यू खैलकुलेटर इसमें से अब एक एक करके मैं हटाती हूं चीक है और आप भी साथ-साथ में करते ही चाहिए ही सारे स्टेप्स चीक है जो यह इतने कीवर्स आया थे लाइक हंडर की आसपास उसमें से मैंने थोड़े कीवर्स हटाए हैं और आराउंड आप देखेंगे तो 15 कीवर्स अब मेरे पास बजगे हैं चीक है त इन पर मैं यहां पर इनको कॉपी कर दूँगी यह देखिए यह जो मेरी शीट थी इसको पर मैंने कॉपी कर दिया है लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि यह जो एवरेज मंती सर्चस दिया हुआ है यह मेरा आक्यूरेट नहीं है यह सिर्फ जो रेंज आय थी उसी लेकिन आप चाहें तो इन मेसेज से सेकेंड हैं कार्स हो गया अभी जैसे मुझे यहां पर पता चला जैसे ओल्ड कार्स भी मेरा एक लिसाई कीवर्ड हो सकता है इस पर्टिकुलर काटेगरी के लिए तो यह चीज मुझे पहले नहीं पता थी लेकिन कीवर्ड रिसर्च के यहां से आपने देखा कि मुझे कुछ अच्छे LSI कीवर्ड से लेकिन अभी काम खतम नहीं हुआ है अभी आता है मेन काम जहां पर हम हम हेल्प लेने वाले हैं हमारे पेड टूल की और जो पेड टूल में यूज कर रही हूं उसका नाम है उबर सज्जेस्ट और इसका टु अब यहां पर उबर सज्जेस्ट में देखी थे मैंने थाइप किया है यूज कार्स निडिया तो जो मेरा रूट वर्ड है यहां पर लोकेशन इंडिया ही तो यहां पर अपन वर्लड वाइड नहीं कर सकते इसलिए मैं मुझे इंडिया ही रखना पड़ेगा तो मैं सर्च यहां पर करती हूँ और आप देखें के वैसे इस पर्टिकुलर की वर्ड की यह सर्च वॉल्यूम है और SEO difficulty यानि मेरा जो competition है वो इतना है लेकिन मुझे सारे कीवर्ड चाहिए तुम्हें कीवर्ड आइडियास पर क्लिक करने वाली हूँ कीवर्ड आइडियास में काम करते हैं मैं एक दो और कीवर्ड यहां पर डाल देती हूँ जैसे की second hand cars चीक है second hand cars in India यह मेरा एक और कीवर्ड मैंने यहां पर आड कर दिया है और मैं इसको अब सर्च कर रहे हूँ चीक है चीक आगे देखते हैं तो यहां पर यहां पर यहां पर कुछ आ चुके हैं यहां पर टूटल आप देखेंगे तो 415 रिजल्ट आए हैं चीक है इसमें से भी अभी मुझे थोड़ा सा इनको फिल्टर करना पड़ेगा चीक है तो keyword filters पर जो मैं क्लिक करूंगी तो include keywords मतलब ऐसे कौन से keyword हैं जो मुझे include करने हैं तो मैं इंडिया word यहां पर add करना चाहूंगी और exclude मैं करना चाहूंगी definitely olx उसके अलावा cars 24 तो अब मैं इसको कर दूंगी apply और मैं देखोंगी कि मेरे कुछ keywords आ चुके हैं उसके अलाव मैं volume का भी filter लगा देती हूं तो मैं काम करती हूं from नहीं करती मतलब 2 तो कितना भी हो सकता है लेकिन मेरी जो volume है वो at least जैसे आपको थोड़ा average पता चल जाए अब आप देखेंगे तो मेरे जो volume का number था ना वो 42 रह गया तो यह अच्छी बात है मतलब कुछ जादा ढूंडा नहीं पड़ेगा चीक है और 100 से अगर कम किसी keyword का volume है तो definitely मैं उसे target भी नहीं करूंगी क्योंकि बहुत जादा फिर वो मेरा time base वहां पर होगा चीक है तो य यह देखिए इसमें से यह देखिए मेरी sheet आ चुकी हो इसमें से CPC है इसको मैं हटा देती हूं यह जो paid difficulty पर हमें focus नहीं करना है क्योंकि यह paid यानि PPC के लिए है तो मैं SEO difficulty पर focus करूंगी चीक है तो यह देखिए कुछ मेरे keywords आ गये है 42 आ गये तो इन में से अभी सारे के सा हटा लेती हूं जो कि मेरे काम के हैं मैं उनको रख देती हूं और जो नहीं काम के उनको हटा देती हूं चीक है जैसे used cars in India definitely काम का है because accurate keyword है उसके अलावा second hand cars in India यह काम का है used cars from India used luxury cars in India चीक है अब luxury cars अगर आपका typical है यानि कोई words related है ऐसी कुछ product है आपका तो आप इसको consider कर सकते हो otherwise मैं चाहूंगी कि आप इसको avoid करो उसके अलावा यह convertible cars है तो यह definitely बहुत है ज्यादा out of the box यह keyword हो गया तो मैं इसको हटा दूंगी electric cars अगर यह है word आपका मतलब actual में अगर because आपको चल रहा है अभी काफी जादा eco-friendly cars का fashion है trend में है तो अगर यह आपका product है तो भी आप इसको include कीजिए ने तो हटा जीजिए क्योंकि हमारे पास काफी keywords पढ़ें so used car valuation second hand luxury cars अभी यह थोड़ा doubt case है तो मैं इनको हटा रही हूं चीक है उसके अलावा आप थोड़ा से देखेंगे तो यह देखिए used cars price यह keyword है तो मैं इसको considerable है इसको मैं ले सकती हूं used Audi cars है imported cars को हटा दूँगी चीक है price यहां पर है तो मैं इसको एक बार consider करूंगी तो मैं रहने देती हूं उसके अलावा second hand car India price used car India for sale cheap used cars in India अच्छा keyword है चीक है उसके अलावा best second hand cars तो यह थोड़ा सा कैसकते है na blogging वाला topic हो गया उसके अलावा Volvo cars है so import of used cars I'm not sure कि आपका जो client है या हमार जो client है वो import करता है या पर नहीं तो इसको मैं हटा दूँगी second hand electric car second hand sports car super cars used cars second hand convertible cars most used cars in India तो यह definitely normal information keyword है so import duty on this cheapest second hand cars in India तो मैं इसको रखती हूँ थोड़ा क्योंगी cheapest word है तो थोड़ा सा खेची है चीक है और देखते हैं so best second hand cars best website online तो ही नहीं हमारे business में हटा रही हूं Toyota OLX यहां पर word आ रहा है use car app है import duty use cars use car site stop 10 okay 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 यह सब को मैंने हटा देना है क्यों क्योंकि मेरे काम कहीं है तो इन सब को कर लो copy और उसी sheet में डाल दो जिसमें आपने अभी तक हमारे keywords हमने save किये हैं चीके जी तो यह आ गया और इसमें मैं इन तीनों रोज को select करके इसको copy कर देती हूं चीके जी हो गया copy okay अब क्या करते हैं यह जो मेरे कुछ keyword में निकाल लेते है ना root keywords इनकी मैं volume and competition अलग से निकाल लेते हूं चीके सो मैं इसको एक-एक को ले दी जाओंगी and इसको यहां पर put कर दी जाओंगी चीके इन सब को हटा देते हैं and keyword overview पर हम जाएंगे so यह देखिए search कर लेते हैं तो 880 और SEO difficulty 20 इसमें save कर लेते हैं चीके इन सारी sheets को मैं हटा देती हूं चीके 30 और 20 okay तो मैं इसको यहां पर save कर देती हूं okay 20 अब देखो ऐसे ऐसे करके मैं सब की एक बार volume और competition निकाल लेती हूं इसका है 2900 और 51 तो मैं save कर देती हूं तो यह देखिए सब की volume और जो competition है मैंने यहां पर लिग दिया है आप इनको एक बार sorting कर देते हैं final चीक है so अभी किये मैंने यहां पर कुछ keyword निकाल ली है और भी आप इनको scroll down करके देख सकते हो कि कुछ आपको ऐसे ideas तो नहीं मिल रहे हैं जो आपने include नहीं किये शीट में बड मुझे लगता हमने सभी include कर लिया है आप मुझे comment section बता दीचे का अगर आपको लगता है कि नहीं माम आपक इक्यूरेट नहीं है चीक है तो यह जहां-जहां 5000 50 आया हुआ है यह 500 आया हुआ है यह मतला ओपर हमने किसकी help ली दी Google हमारे AdWords की ली दी तो रेंज बताता है तो इनकी भी एक बार में keyword और इनका जो actual competition है वो मैं Ubersuggest पर देख लेती हूँ अब देखते हैं कि अब हमारे जो keywords है मैंने सबकी sorting कर दी है सबके actual जो volume था Ubersuggest की help से वो मैंने निकाल लिया है competition सबका आ गया और सबकी sorting बे अच्छे देख दी है चीक है अब यहां पर क्या करना है हमें अब देखें टोटल कितने keywords आए हैं टोटल हमारे keywords आए हैं 33 अब टोटल 30 keywords में से अब हमें कुछ अपने keywords select करने हैं उसमें से भी एक या दो keywords मेरे primary keyword रहने वाले हैं जो कि मैं अपने major keyword बोल सकती हूं जिसको चीक है तो यह obviously अब ranking हम 1,2,1,2 इस तरह से देंगे तो यह मैंने 1 ranking दे दी Used cars in India तो used मेरा नया word आया है मतलब नया मतलब इससे पहले जो मेरा keyword था उसमें use नहीं है तो मैं इसको लूँगी Used cars in India अभी यह मेरे duplicate keyword है ठीक है तो मैं इसको obviously second door number दूँगी इसको उसके अलाबा used cars in India तो यह तीन बार आ चुका है तो यह इसलिए आए क्योंकि अपने दो देन tools की use दिये तो इनको मैंने 2 कर रहे हैं तो 2 वालों को सबको हटा दूँगी कार सेल इंडिया तो कार सेल इंडिया यह यहां पर पहली बात तो इस keyword को मैं अटा देती हूं यह गलती से आ गया है क्योंकि कार से हम identify नहीं कर पा रहे हैं कि हां पर second hand sale की बात हो रही है उसके अलाबा used cars from India यह keyword आया है तो from से भी मुझे को समझ नहीं आ रहा तो मैं इसको हटा रही हूं एक बार ठीक है second hand cars in India आप second hand cars obviously first time word use हो रहा है तो one second hand cars in India again यह कह सकते हैं हमारे duplicate हो गया keyword इसको इसको इलीट कर देती हूं second hand cars India ठीक है सिर्फ India है तो again यहां पर in हट गया है लेकिन यह पूरा keyword मेरा यह वाला जो keyword है na second hand cars India इसमें cover हो चुका है तो इसलिए मै इसको two number दूंगी मतलब second number दूंगी उसके अलावा buy used cars अब buy word पहले कभी use नहीं हुआ है तो मैं इसको one दे दूंगी one पहले मतलब इन वाले keywords में फिर उसके बाद मैं best second hand car to buy in India तो again यह इसको मैं one number दूंगी क्योंकि इसमें best word use हो रहा है buy word use हो रहा है तो मैं इसको यह ना number दूंगी इसको buy used cars in India तो buy word आ चुका है used cars भी आ चुका है इंडिया भी आ चुका है तो मैं इसको second number दूंगी second का मतलब है कि यह already आ चुका है मतलब यह जो word use हो है ना इस keyword में यह already in keywords में include हो चुके हैं तो मैं इसको consider नहीं कर रही हूं उसके अलावा used cars price तो price word है तो price नय है तो मैं इसको one दे देती हूं उसके अलावा देखेंगे तो used cars in India price तो again यह same ही keyword है तो मैं इसको दो number दे रही हूं price of second hand cars तो again तो second hand यहां पर देखेंगे तो two यहां पर लगा हुआ है तो यह first time आया है तो मैं इसको one number दे रही हूं उसके अलावा आप देखेंगे तो best used cars तो best already आ चुका है तो second number best second hand car to buy in India 2021 तो मैं इसको एक बार one दे देती हूं कि 2021 पहली बार यूज़ रही हूं बेस यूज़ कार तो again two cheap, cheap word पहली बार आया है तो मैं one यूज़ कर रही हूं best second hand cars India तो again इसको मैं two दूँगी क्योंकि already यह words आ चुके है मेरे इन keywords में cheapest second hand car cheapest word यूज़ हूआ है तो मैं इसको one दे रही हूं best second hand cars है तो already आ चुके है words used automatic cars अगर automatic cars है तो ठीक है नहीं तो आप इसको एक मैं two number पाइ second hand car already word आ चुका है two buy भी आ चुका है and second hand card for sale second hand भी आ चुका है cash भी आ चुका है और for sale तो इसको भी मैं two दे रही हूं अब यहां पर इसको अब हम sort कर देंगे sort कैसे करेंगे again smallest to largest जिससे की जो one number वाले हैं वो उपर आ जाए और जो दो number वाले वो नीचे चल जाए बचे हैं अब इन keywords में अमें यह ranking वाला partner इसको मैं करते हूं जिलीच यह कुछ keyword बचे हैं अब इन ही में से ही आपको अपने primary keyword और आपके जो rest of your keywords है उनको आपको चूज करना है अब मैं किसको चूज करूँ देखिए ध्यान से देखिए गा old cars in India इस पर volume 3600, competition 51, used cars in India इस volume 2900, competition 51, अब दोनों में competition same है लेकिन इसका volume जाद है तो definitely मैं इसको चूज करूँगी लेकिन और भी keyword देख लेते हैं तो second hand cars in India इसके अलावा तो इस पर 1000 volume है और 53 यहां पर competition है तो आप मेरे को सीधर सीधर simply दिखाई दे रहा है कि यह मेरा एक से primary keyword बन सकता है तो इसको मैं बना देती हूं primary keyword और इसके अलावा भी मैं तीन या चार ऐसे keyword से लेक कर लेती हूं जो कि मेरे secondary keyword यह में बोल सकती हूं other than primary keywords मेरे count होंगे so used cards को ले लेती हूं उसके अलावा दो मैं यह वाले keyword ले लेती हूं जिन पर volume अच्छा है चीके इनको ही मैं yellow कर देती हूं और एक primary keyword ऐसा ले लेती हूं जिन पर basically competition कम है तो अब यह तो मैंने कुछ ले ले लिए जिन पर अच्छा volume था लेकिन आप मैं जो कम competition वाले हैं जैसे अभी देख सकते हैं 2020 वो है तो मैं इन दोनों को भी लेती हूं तो total मेरे यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर 5 keywords हो चुके है टोटल मेरे 5 keywords मैं ले ले लिए जिसमें से यह वाला जो मेरा keyword है यह primary keyword है अब जब primary keyword क्या होता है इनको कहां हम यूज करेंगे यह जब हम on page SEO समझेंगे वहां पर समझेंगे तो यहां पर आपने देखा कि हमने कैसे कुछ interesting keywords नेकाले इसी तरह से आपको practice करते रहे है हो सकता है कुछ और भी आपका style हो अभी जैसे हमने थोड़ा सा long तरीका यूज किया है जिसमें हमने पहले हमने Google AdWords की help ली फिर हमने किसी pay tool की help ली आप directly अगर आप short कर चाहते हैं तो simply आप Ubersuggest पर जाहिए अपना root keyword वहां पर type कीजिए और जो keywords results आए उनमें directly आप उसमें अपने strong keywords को choose कर लीजिए चीक है तो लेकिन मैंने यहां पर थोड़ा सा long cut यूज किया है अभी जैसे यहां पर यह एक ऐसा niche था ऐसा business था जिसके लिए जादा ideas मुझे नहीं मिले हैं बहुत जादा keywords मुझे नहीं मिले हैं तो जो मेरे keywords मुझे मिले हैं उसी में से ही मैंने primary और secondary keywords यूज किये हैं अब आपको ध्यान रखना है सबसे पहली बात location का obviously आपका जो keyword है उसका कि आपके business से directly related हो चीक है तो यहां पर मैंने India words लिया है आप चाहते हैं कि यह जो मेरी service है इसको मैं जैसे Delhi जैसे बड़ा शहर है बैंगलॉर एक बड़ा शहर है मुंबई बड कर सकते हैं ठीक है और यह हमने keywords निकाले I hope थोड़ा सा मजा आया होगा थोड़ी से lengthy video थी लेकिन आमने कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा चीक है तो यह थी हमारी keyword research काफी simple है लेकिन थोड़ा सा कभी-कभी lengthy हो जाता है तो मैंने आपको दोनों ही तरीके बता दी हैं आपक सोचो कि वो मेरा client है और उनकी keyword research आप करो चीक है starting में थोड़ी सी problem आएगी boring भी लगेगा लेकिन धीरे धीरे जो speed है वो बढ़ जाएगी और आपको बहुत मजा आने लगेगा सो इसी लिए keyword research करते रहो practical बहुत साथ ज़र रही है theory knowledge से जादा चीक है Keyword research अच्छे से करने के बाद में अब बारी आती है हमारे SEO की और शुरुआत हम करेंगे on page SEO से So, आज इस video से हम शुरुआत कर रहे हैं on page SEO की I hope keyword research आपने काफी अच्छे से की होगी काफी practice भी आप कर रहे होंगे And don't worry मैं साथ-साथ में और भी videos भी लेकर आती रहोंगी जहांपर मैं आपको practice करके बताऊंगी कि किस तरह से आप keyword research कर सकते हैं अलग-अलग niche के मैं content लेने वाली हूँ, websites लेने वाली हूँ और उनकी keyword research हम साथ में मिलके करेंगे So, उसके लिए भी मैं अलग से videos लाने वाली हूँ So, आज की इस video मैं specifically हम शुरुआत कर रहे हैं on page SEO की और इस video मैं मैं आपको बताने वाली हूँ कि जब भी आप on page SEO करते हैं तो उस time आपके क्या-क्या factors आपको consider करने पड़ते हैं Basically, checklist क्या होती है तो basically, आप इसको note-down कर सकते हो एक एक checklist को और उस recording जब भी आप किसी भी website का किसी भी business का आप on page SEO करें तो यह सारी checklist आपके माइं में रहें कि कोई चीज आपसे छूटना जाएं और वैसे तो मैं हमेशा कहती हूँ कि technical SEO और कुछ भी नहीं बल्कि on page का हिससा है लेकिन आप confused ना हो तो आज की इस video मैं जो non-technical on page का जो पार्ट है वह में discuss करने वाली हो और technical हम on page का जो non-technical पार्ट है उसके बाद में शुरू करेंगे जिससे आपको कोई confusion ना हो तो चलिए फिर जल्दी से देखते हैं कि जब भी आप किसी website का on page SEO करेंगे तो उसमें क्या-क्या factors आपको consider करने है यानि checklist क्या होगी जैसा मैंने बताया आज की विजियो में हम देखने वाले हैं on page SEO की checklist complete checklist में बताने वाली हो सकता है इसके अलावा भी कोई points हो लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि ABCD से हमें शुरुआत करनी है बीच-बीच में और भी कई videos में लेकर आऊंगी जहां पर मैं आपको कोई अगर नई update आई है तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी कोई ऐसा point जो की थोड़ा सा advanced point है तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि किसी भी website के पीछे की जो programming language होती है यानि आप कह सकते हैं उस website के पीछे का जो structure होता है कि उस website में क्या-क्या चीज़े है वैसे website पर आप जाते हैं तो महाँ पर तो आपको सारी चीज़े मिलती है लेकिन उसकी जो background में क्या है क्या programming language यूज की गई है इसको देखने के लिए हम देखते हैं उस website का source code तो source code देखने के लिए simply आप कोई भी page open कीजिए पुरी website का नहीं होता है यह particular हर page का होता है तो जिस भी page का आपको background देखना है उसकी programming language देखनी है उसका पीछे का कह सकते हैं एक structure देखना है तो उसके लिए आपको उसका source code देखना होगा उसके लिए आप किसी भी page पर जाएए और आपको क्लिक करना है Ctrl-U, चीक है Ctrl-U आप अपने keyboard में टाइप करेंगे तो आपको उस website का पूरा source code दिख जाएगा आप किसी particular part पर जाना चाते हैं तो उस website पर आप जाएए right click कीजिए और inspect पर जाएए तो भी आपको उसका source code ओपन हो जाएगा लेकिन perfect किस परा से किसी भी webpage पर जाएए और Ctrl-U को प्रेस कीजिए तो आपको क्या मिलेगा उस website का complete source code मिल जाएगा अब मैं यह चीज क्यों बता रही हूँ क्योंकि जब हम practical चीजें करेंगे तो उसमें source code बहुत जाद आपके काम आने वाला है क्योंकि किसी भी website को आप जब inspect करेंगे देखेंगे कि उसमें कमिया क्या है तब ही आप उनको सुधार पाओगे तो कमिया कहां हम देखेंगे हम देखेंगे source code में तो source code देखने के लिए control प्लस यू दबाईए अभी भी आपके किसी भी अगर ब्राउजर पर है तो आप पर जाएगे पोन में Android iOS में करना थोड़ा मुश्किल होता है अगर आप एक बना चाते हैं तो लापटॉफ की जरूरत आपको जरूर पढ़ने वाली है स्वेशली SEO पार्ट में तो इसलिए किसी भी वेब पेट पर जाएगे तो आप देखेंगे पीछे जो उसकी programming language है वो सारी आपके सामने आएगी उसे देखकर घपराईएगा मन बिल्कुल वो कोडिंग है थोड़ा से टिक्निकली लिए लिए लिखा हुआ है लेकिन उसमें से जो जो चीज़ें आपके लिए जरूरी है वो सारी में आपको बताने वाली हूँ इस पूरे कोर्स में आप चैनल को सब्सक्राइब करके तो चलिए आप शुरुआत करते हैं हमारे चेक्लिस्ट की तो जब भी हम किसी भी वेबसाइट का on-page SEO करते हैं तो जो सबसे पहली चीज हम करते हैं वो यह करते हैं कि हमारे जो टैग्स हैं उनको optimize करते हैं अब टैग्स क्या होते हैं वैसे इस सब की एक आप पॉंण सब के लिए मैं और यह अलग विडियो will calorताश यही हम करके लेकिन तो आपको बहुत सारे रिजर्ल्स मिलते हो जो वेब पेज़े मिलते हैं उनका को डिस्कृृप्शन भी नीचे लिखा होता है तो उसे हम कहते हैं मेटा डिस्कृृप्शन तो वह एक तरहे की गा टाग होता है उसी तरीके से कुछ ऐसे टाग होते हैं जो कि हम वेब साइट पुटतो करते हैं लेकिन वह हमारी ओडियंस को नहीं दिखते हैं जैसे की मेटा कीवर्ड होता है वैसे तो इने कहा जाता है कि आज के लिए पॉपिलर नहीं है जादा यूज नहीं किया जाते तो इनकी बारे में भी हम डीटेल में बात करेंगे तो यह कुछ टैग्स होता है कि हर एक वेब साइट पर जितने भी पेज़ है उन हर एक पेज का अलग से से यू आरल होता है यूर इस सब पहले हमारा डोमें नेम के बाद में आप देखते हैं हमारा आगे का यूर ल suf जिसे हम sık कहते हैं चीक है तो वह जो है उसे भी बहुत ही साथ है थी जरूरी है द जो भी हमारा structure होता है किसी भी web page का उसमें दो पार्त होते है, ऐक होता है head section एक होता है body section तो कुछ जो हमारे tags होता है वो लगता है head section में, कुछ लगता है body section में head section में जैसे मैं आपको में बता दिया कि टाइटल हो जाता है, मारा matter description हो जाता है, matter keywords हो जाता है सारी चीज़े में आपको बताने वाली हूं, मेक्शर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें पर जब आपको इस content पढ़ते हैं, ब्लॉग इस पर जहां पर कुछ एक्ष्ट्वल इस लिखा हुआ है, तो आप देखते हैं कुछ headings तो उन headings को हमें optimize करना पड़ता है, कैसे करेंगे, वीडियो अलग से लेकर आउंगी, एक एक वीडियो में in-depth knowledge आपको देने वाली हूं है, जब हमारी website के टैग्स optimize हो जाएंगे अच्छे से, तब हम जाएंगे हमारे content पर, देखिए हमारे content में जैसे मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं, कि एक web page पर, एक website पर काफी सारे links attach होते हैं, हो सकता है वो जो links हो, वो एक ही website के अलग-अलग pages का हो, हो सकता है वो किसी दूसरी website का हो, तो अगर कोई ऐसा link है, जो कि आप ही की website के किसी web page का है, तो उसे हम internal linking कहते हैं, अगर कोई ऐसा link attach है आपके किसी web page पर, जो कि आपकी website के बहार से, किसी web page या किसी website का तो उसे हम external linking क्याते हैं तो internal linking, external linking का एक particular fixed amount होता है वैसे ही पहले बोला चाहता था कि blogging website के लिए 120 links ही आपके attached होने चाहिए इससे जादा नहीं हो सकते और business website के लिए या फिर अलग content website के लिए ये कितने भी हो सकते हैं लेकिन इसके बारे में भी तो आज के टाइम में 2022 में क्या trend चल रहा है वह मैं आपको बताने वाली हूँ तो उसके लिए next जो वीडियो जाएंगी हमारी इन सभी checklist में एक एक point जो मैं आपको बता रही हूँ उनकी मैं depth में बात करने वाली हूँ तो आपकी internal linking, external linking सही हो और सबसे बड़ी बात broken links आपके कोई भी ना हो और उसी के साथ साथ जो भी आपके links attached है वो properly keywords के साथ हो यानि proper anchor text आपके links के साथ में attached हो so anchor text को भी हम optimize करेंगे जब भी हम internal linking और external linking की बात करेंगे तो ये जो checklist है इसमें anchor text add करना आपके लिए बहुत ही ज़ादा ज़रुरी है ये कुछ चीज होती है जिन पर बहुत ज़ादा लोग बात नहीं करते हैं लेकिन छोड़ी छोड़ी चीज है मिलके ही हमें आगे ले जाती है जैसे मैं हमेशा बोलती हूं कि 200 से भी जादा factors को search engine consider करता है जब भी वह अपकी website को ranking देता है तो 200 factors में से जितने जादा हम achieve कर सकते हैं उतने हम करेंगे तो anchor text को optimize करना बिलकुल मत भूलिएगा अब anchor text optimization के बाद में बारी आती है content optimization की अभी तक जो भी हमने किया website की heading देख लीजे tags देख लीजे anchor text देख लीजे links देख लीजे लेकिन अब जो हमारी website का main content है उस पर भी तो काम करना पड़ेगा तो जब मैं main content की बात करती हूं तो हमेशा जैसे मैं बोलती हूं कि creative आपका content होना चाहिए सही ढंक से लिखा हुआ होना चाहिए and सबसे important चीज जो मैं बात करूंगी आने वाले वीडियो में भी कि keyword density पर आपको focus करना है कि ऐसा नहीं है कि आप 1000 words का आपका कोई content लिखा हुआ है और उसमें 500 बार आपका keyword आ रहा है बार-बार repeat हो रहा है किसी तूसरे का content copy करते हो या फिर किसी का duplicate content copy करके अपनी website में put करते हो उसे हम plagiarism कहते हैं तो plagiarism का avoid करना बहुत ही साथ ज़रुरी होता है तो यह भी आप ज़रूर अपनी checklist में add कीजेगा यह कैसे करेंगे कैसे इसको remove करेंगे क्या-क्या चीज में ध्यान रखेंगे और एक मैपको और चीज मताऊंगी जिसे हम बोलता है article spinning यह black head technique है लेकिन due to lack of time due to lack of sources हमें करनी बढ़ती है article spinning तो कैसे करेंगे क्या-क्या चीज में ध्यान रखेंगे और इस तरह से करें कि वो एक white head technique ही हो यह हम देखेंगे इस पूरे course में चीक है उसी के साथी एक important perspective जिसके बारे में हो सकता है बहुत सारे लोग disagree करें लेकिन grammar grammar content की अच्छी होना ज़रूरी है उसका कारण यही है क्योंकि देखिए गूगल जैसे हम बोल रहे हैं कि गूगल की बात करें तो गूगल इतने सारे factors को consider कर रहा है तो अगर मालीजे दो websites उसके सामने दो web pages जहां पर almost same तरीके का content पढ़ा है अच्छा content लिखा हुआ है content भी अच्छा है images भी अच्छा है पूरा user interface अच्छा है लेकिन अगर एक की grammar better है क्योंकि आपको पता है कि Google trace कर लेता है grammar को Google हमें यह भी बता देता है कि grammar यहां पर गलत लिखी हुई है spelling गलत लिखी हुई है तो अगर एक की grammar सही है एक की grammar गलत है तो आप खुद ही सोचिए वो इस बात पर believe करते है बट लॉजिक से हमें काम लेना है जैसा मैं हमेशा बोलती हूँ हर उस चीज पर believe मत कीजेगा जो मैंने आपको बताईए बलकि अपना logic यूज़ कीजिए कि क्या यह चीज सही है जो मैं बोल रही हूँ वो सही है या नहीं है तो grammar important role play करती है content optimization का एक sub section आजाता है that is image optimization वैस्तो image content का ही part है लेकिन हम इसको अलग consider करते है तो image optimization में image बहुत जादा large size की नहीं होनी चाहिए compress हम उनको करेंगे या फिर हम करवाएंगे कैसे करेंगे क्या के चीजने ध्यान रखेंगे जिसे quality भी बनी रहे और size भी हमारी images का चोटा हो जिससे हमारा user interface बढ़े क्योंकि obviously बाद है अगर बड़ी images होंगी तो हमारा page load time काफी जादा हो जाएगा website का so उसको हमें कम करने के लिए images पर हम ध्यान देंगे उसी के साथ ही एक बहुत ही important concept that is image पर हम all text या all attributes आप इसे कह सकते हैं इन्हें हम add करते हैं जिसका full form है alternate name अब यह क्या होता है कैसे इसको लगाएंगे क्या keywords इसमें पुट करेंगे इसके लिए detail मैं आपके लिए वीडियो लाऊंगी so आपकी जो images उन पर proper all name लगा हो यह आपको ध्यान रखना है all name के साथ साथ हर image का proper title हो क्योंकि देखिए आप किसी भी website पर जाईए या पर किसी भी webpage पर जाईए वहाँ पर कोई भी image हो उस पर अपना cursor ले जाईए जब भी आप cursor ले जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक window pop-up होगी जिस पर उस image पर क्या है वो image क्या है वो लिखी होगी तो उसे हम title कहते हैं तो वो title भी proper हो आपकी website का, webpage का अब वो कैसे करना है, क्या चीज़ों उसमें ध्यान रखिए इसके लिए एक-एक चीज, मैंने बोला ना एक-एक चीज, जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ वो सारी मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ इस पूरे course में उसी के साथी image अपने किसी कहीं से copy की है तो make sure वो copyright free हो और अगर copyright free नहीं है तो आप better कि उसको वो credit दें, credit कैसे देंगे तो again हम वहाँ पर कुछ ना कुछ लिंक अटाच करेंगे लिंक अटाच करेंगे तो उसमें क्या क्या चीजने धियान रखने है यह सारी चीजे हम discuss करना बहुत ही ज़ात है जब भी हम on-page SEO की बात करते हैं उसी के साथ ही content optimization की अगर मैं बात करूँ तो उसमें एक important factor है जिसे हम कहते है keyword cannibalism keyword cannibalism पहल तो cannibalism की बात कर लेते हैं cannibalism basically जब एक breed मतलब एक ही type के दो जो organism है वो एक दूसरे को consume करते हैं यानि खा जाते हैं उसे हम cannibalization कहते हैं तो keyword cannibalization क्या होगा माल लिजे आपकी website पर 100 pages है तो 100 pages में 2 या 3 pages आपके ऐसे हैं जो किसी एक particular keyword पर rank कर रहे हैं तो ऐसी situation में क्या होगा कि वो जो 3 मेरे pages हैं वो 3 आपस में ही लड़ रहे हैं यानि आपस में ही उनका competition चल रहा है top rank करने के लिए तो ये चीज हमें avoid करनी है जब भी हम on page SEO के बात करेंगे कि हमारे जो web pages हैं ऐसा ना हो कि हमारे एक से जादा web pages किसी एक particular keyword पर rank करने की कोशिश कर रहे हूँ क्योंकि ये keyword cannibalism की category में जाएगा और ये चीज हमारी website के लिए बिलकुल भी सही नहीं है तो keyword cannibalism को भी कैसे चेक करेंगे कैसे देखें कि इसके लिए मैं आने वाली जो वीडियो आने वाली है उनमें सारी चीज आपको बताने वाली हो अब ये जो मैंने सारी बाते की ये हमारा बैसिकली नॉन टेक्निकल स्यो था लेकिन टेक्निकल स्यो भी on page का पार्ट है लेकिन मैं इसके लिए अलग से लिए लेकर आओंगी टेकनिकल स्यों कि जहां पर मैं कम्प्लीट आपको जो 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 बताने वाली हो इस विजो मैं हमने देखा कि यह जो पूरी चेक्लिस्ट यह आपको चेक करनी है यानि यह तारी चीज इन रखनी है जब हम एक वेबसाइट आप उन पेज और टेकनिकल एक भी आप मान सकते हैं अलग भी मान सकते हैं कोई फरक नी पड़ता अल्टिमेटली आपका रिजल्ट बोलना चाहिए कि आप अपने क्लाइंट को जो भी चीजें करके दे रहों कि लिए को फरक नी पड़ेगा कि यह अन पेज है यह नॉन टे आपको ध्यान रखनी है अब इसमें जो जो चीजे मैं आपको पताईये ना यह सारी की सारी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कैसे हम इनको अप्टमाइज करेंगे कैसे इनको एक चीज को कैसे समझेंगे क्या-के चीज़ें आपर पुट होनी चाहिए किसमें कीवर्ड यूज़ होएंगे, कौन से keywords यूज़ होएंगे, यह सारी हम detail में बात करेंगे On-page SEO का base होता है keyword research, यानि जो भी अभी तक हमने keywords find out किये हैं, उन्ही keywords का use करके हम अपना major जो part है हमारे on-page SEO का वो करने वाले हैं, keywords को किस तरह से हम SEO में use करेंगे, इसके लिए दो important principles हैं, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, पहला है keyword prominence और दूसरा है keyword proximity, keyword prominence और keyword proximity क्या होता है और कैसे हम इसको use करके हमारी website की ranking को बहतर बना सकते हैं, यह हम जानेंगे आज की इस एक वीडियो में, तो बहुती important your topic है, जिसके बारे में हर कोई बात नहीं करता है, लेकिन आपको पता होने चाहिए, क्योंकि आप बनने वाले हैं एक SEO expert, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं keyword prominence and keyword proximity की, सबसे पहले बात करते हैं keyword prominence क्या होता है, देखिए, नाम से ही अगर थोड़ा सा meaning इसका आप देखेंगे, तो prominence का मतलब होता है, किसी चीज़ की importance बताना, so basically हम हमारे search engine के crawler को ये बताएंगे, कि हमारा वो कौन सा keyword है, जो की हमारे लिए important है, यानि किसी keyword की importance जब हम बताते हैं crawlers को, तब हम keyword prominence का principle use होता है, तो अब सवाल आता है, कि आखें हम कैसे बताएं crawler को कि ये keyword हमारे लिए important है, तो definitely आप common sense लगाईए, आपके घर में कोई person important है, या आप कैसे बताएंगे, देखिए, हर छोटे से हम उस person को आगे रखते हैं, मान लिजए घर का कोई head है, या हमारी दादी है, या हमारे दादा है, या हमारे पापा है, या हमारे अम्हारी ममी है, वो घरके सबसे important member है, यह हम कैसे बताते हैं, कि हर चोटे से चोटा काम हम उन्हें आगे रखते हैं उस काम में उन्हें सबसे पहले importance देते हैं कोई भी काम हो चाहिए even कुछ बनाने के लिए पूछना हो तो हम उनसे पूछते हैं तो वैसे ही अगर आपको किसी keyword की prominency दिखानी है यानि यह दिखाना है कि वो keyword important है तो उसे सबसे आगे रखिए यानि जो भी हमने मैंने source code की बात की थी last video में तो source code जब भी आपका कोई crawler पढ़े ना तो उसे पता चले कि यह keyword इसके लिए important है इसलिए इसी keyword को इसने आगे रखा हुआ है तो simple सा logic अब मैं आपको बिल्कुल conclusion पर आती हूँ कि जो भी आपकी website है उसमें top पर या फिर मैं कहूंगी सबसे front में उसी keyword को रखिए जो आपके लिए सबसे जादा important है चलिए इसके लिए मैं एक website पर चलती हूँ और कुछ आपको ideas देने के कोशिश करती हूँ देखिए जैसे ये wskubetic.com हमारी website है और उसी website का digital marketing से related ये एक page है अब देखिए जैसे digital marketing course in jodhpur या digital marketing training वो हमारा एक major keyword था या फिर मैं कहूंगी एक important keyword है जिस पर मैं चाहती हूँ कि मेरा ये page rank करें तो अब मैंने क्या किया है देखिए आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो यहाँ पर जैसे मेरा content चुरू हो रहा है तो content के starting में ही digital marketing training course in jodhpur ये starting में ही मतलब सबसे आगे लिखा हुआ है उसके अलावा आप ये जो मेरा पैरा शुरू हो रहा है यूज हो रहा है और वैसे ही आप देखेंगे तो digital marketing सबसे पहले ये यूज हुआ है अब मैं इसका एक बार source code open कर लेती हूं ठीक है source code open करने का simple तरहीं का control U आपको प्रेस करना है अब यहाँ से लेकर यह हमारा source code है तो यह आप देखेंगे तो यह मेरा head section है तो आप यह head section में आप देखेंगे तो मेरा यह देखेंगे यह पर learn digital marketing मेरी this page का जो title है वहाँ पर keyword है and that is learn digital marketing, digital marketing, training institute, and jodhpur यानि मेरा major keyword है वो मेरे title यानि मेरे source code के सबसे उपर रखा हुआ है उसके लावा थोड़ा सा और नी चाहेंगे तो देखेंगे यह से देखेंगे इतना बड़ा यह source code है आप देख सते हैं कि यह कितना बड़ा है लेकिन मैंने major जो मेरा important keyword है मैंने सबसे आगे रखा हुआ तो simply simple सा तरीका यह मैं आपको आगे और भी बताऊंगी कि कैसे आप कहां कहां आप keyword पूट करेंगे तभी वो important sound होगा तो मैं इस keyword पर चाहती हूँ कि मेरा यह page rank करें तो मेरा simply क्या पंड़ा होगा कि मैं इस particular keyword को मेरे जो web page की जो programming होगी या फिर उसका जो code होगा उसमें म उसको अपने code के source code के सबसे top पर रखिए वो तब ही आएंगे जब आप जो major tags हैं वहाँ पर आप यूज़ करो गया इसको कैसे यूज़ करना इसके लिए next video जरूर देखिएगा जिए महाँ आपको सारी चीज़ में बताने वाली हो practically करके अब ये बात हुई keyword prominence की अब चल मैं आपको बताया था कि keyword density का हमें बहुत जादा धिहान रखना है keyword density यानि अगर मेरे 1000 मान लीजे मेरे words का कोई content लिखा हुआ है उस 1000 words में से अगर 100 बार कोई मेरा keyword जो है जो मेरे एक keyword है वो बार-बार repeat हो रहा है और 100 words में वो आया है यानि 10% मेरी keyword density हो गई तो 10% बहुत साधा होती है मैं आपको पहले ही विदा चुकी हूँ कि 2-3% ही आपकी keyword density होनी चाहिए और उससे भी कम होनी चाहिए अब उस keyword density को कम देखिए अगर हम करेंगे तो definitely ranking हमारी week हो जाएगी तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं कि हम हमारा जो main keyword है मुसलिए हम long tail keyword अगर हम ले रहे है अब मैं अपनी जो website या webpage बनाऊंगी तो इस keyword को मैं बार-बार-बार repeat करूंगी तो मेरी density बढ़ जाएगी density बढ़ेगी तो keyword stuffing में आ जाएगा मेरी website blacklist हो सकती है और अच्छी ranking नहीं मिलेगी मेरी website को ठीक है तो इसलिए अब मैं क्या करूंगी इनके बीच की जो distance है ना इ keyword density भी ना बढ़े ठीक है तो मैं थोड़ा सा अलग style में जैसे जब मैं put करूंगी इसको अपने content में तो किस तरह से करूंगी आप देखिएगा अब मैंने क्या किया है मैंने इसको आप थोड़ा से ध्यान दीजेगा कि if you want cleaning services for your house then we are available in Delhi अब देखिए मेरा जो keyword था house cleaning services in Delhi क्या वो cover हुआ है sentence में देखिए cleaning services येरा house येरा और डेली येरा in Delhi येरा ठीक है मतलब मेरे ये वाला जो keyword है ये यहाँ पर cover हो गया है लेकिन इन इनके बीच में जो words से उनके बीच में मैंने थोड़ी से distance ला दी है तो बार बार उसकी density मतलब उसकी जो density है इस particular keyword की भली house की density बढ़ गई cleaning की बढ़ गई डेली की बढ़ गई लेकिन जो मेरा long tail keyword है that is house cleaning services in Delhi इसकी density अब मेरी थोड़ी सी कम हो गई है तो यही हम थोड़ा स के सकतर है game plan कर सकते है कि किस तरह से हमने पना keyword put भी किया है लेकिन हमने क्या किया keyword जादा एक साथ हमने उनके बीच में थोड़ी सी distance जा दी और एक साथ उसको put नहीं किया जिससे की मेरी density है वो नहीं बड़ी ठीक है so यह थोड़ी सी smart तिंग है जो आप कर सकते हो अब सबसे पहले मेरी जो audience का experience है यानि जो मेरा user experience है वो खराब हो जाएगा दूसरी चीज़ crawler को लगेगा कि भाई यह तो stuffing कर रहे हैं यह तो बहुत जादा spamming हो रहा है keyword से related तो वो भी कहीं ना कहीं down rank देगा तो इसलिए मैं थोड़ा सा proximity को बढ़ा देती हूँ यानि जो distance है मेरे keywords के बीच में उसको मैं थोड़ा सा increase कर देती हूँ तो यह दो important principles जो कि आपको पता होने चाहिए one is keyword prominence, one is keyword proximity इनको और भी अच्छे से हम आने वाली videos में समझेंगे अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर जादा guest आएं तो उसके लिए जरूरी है कि आपके घर का address ठीक हो वैसे ही जब भी आप चाहते हैं कि आपकी website top पर rank करें या फिर उस पर जादा traffic आए तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी website का address ठीक करते हैं यानि उस website का URL ठीक करते हैं तो on page SEO का first step जो हमें follow करना चाहिए वो यह है कि हर एक web page का हमें जो URL है यानि उसका जो address है उसे optimize करना पड़ेगा तो URL क्या होता है optimize क्यों करना चाहिए और आखर उसे optimize हम करेंगे कैसे यह हम जानेंगे आज की इस एक वीडियो में तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते है तो जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं हमारे on page SEO के एक important point कि जब भी हम on page SEO कर रहे हैं तो उसमें सबसे पहले हमारी जो website पर web pages हैं उनके URL को optimize करना जो भी अभी यह तक हमने keyword research करी है उन्हीं keywords का हम use करके हमारे URLs को optimize करेंगे optimization जानने से पहले पहले आखे जानते हैं कि URL होते क्या है और आखिर इनको optimize करना क्यों ज़रूरी है तो सबसे पहले मैं कोई भी keyword टाइप करती हूँ जिससे मुझे कुछ results दिखें जैसे कि मैंने type किया by furniture online यहाँ पर अब देखेंगे तो मुझे यह तो कुछ ads दिख रही है एक बार मैं scroll down कर देती हूँ और यह ads खतम हुई तो यह फिर मेरी जो organic जो मेरा search आ रहा है वो आ रहा है अब यहाँ पर आप scroll up करेंगे तो यह देखी यह जैसे मेरी first website आ रही है organic results में तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यह जो part है like जैसे यह मेरी एक web page यहाँ पर आ रहा ह इसको मेरा on किया इसका particular एक page खुला है उस page का नाम किया है उस page का URL अगर मैं देखती हूँ तो यह देखी आप यह जो आपको दिख रहा है यहाँ पर यह मेरा URL है अब यह URL कैसा है कि normally यह तो हमारा sttps हो गया then www.pepperfryer.com and slash then furniture.html तो हमारे server की वज़े से आया है otherwise यह मेरा जो है basically URL है चीक है इसको मैं एक बार यहाँ पर copy कर देती हूँ तो यह मेरा proper URL हो गया URL में जो आपका domain name होता है that is paperfryer.com यह मेरा domain name है इसके आगे का जो extension होता है इसे हम slug कहते हैं या फिर आप कह लीजिए कि URL का जो ending part होता है यह अब हमें देखिए domain name तो हम optimize कर नहीं सकते obviously बात है basic सी चीज है कि domain name को हम optimize नहीं कर सकते, domain name आपने खरीदा है, obviously आपका brand name है तो उसको हम कुछ भी change नहीं कर सकते, लेकिन यह वाला जो part है ना मतलग domain name के बात वाला जो part है उसे हम change कर सकते हैं इसे हम कहते हैं slug, चीक है तो slug को हम optimize करेंगे, कैसे करेंगे यह जानते हैं, चीक है, so I hope अब आपको यह जो है URL का थोड़ा सा पता चल गया होगा, तो यह यहाँ पर जो दिख रहा है, यह URL है, अब जैसे यह homepage है, तो homepage का simply www.jovya.com ही आ रहा है, उसके अलावा यह hometown करके तो आगे furniture आ रहा है, फिर उसके बाद में अब आप यह देखेंगे, यहा जो हमारा brand name है, brand name के बाद में कुछ और चीज़ें आ रही है, जैसे cat, furniture, तो अब इसको हमें optimize करना पड़ेगा, चीक है, उसके साथ ही यह देखेंगे, यहाँ पर हमारे URL है, जैसे मैं एक और यहाँ पर keyword type कर लेती हूँ, that is construction company in India, मैं type कर लेती हूँ, चीक है, यहाँ पर तो यह मेरी local listing आ रही है, उसके बाद में आप देखेंगे, तो यह मेरी blogging एक website है, और यहाँ पर आप देखेंगे, तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है, that is in.compass.com, यह तो हमारा basically एक domain name हो गया, उसके बाद में हमारे यह URL आ रहा है, अब देखेंगे, तो URL यहाँ पर cut ह हो रहा है, तो यह cut ना हो, इसके लिए भी हम कुछ चीज में ध्यान रखेंगे, यह देखेंगे, यह proper URL है, अब URL को हम क्यों optimize कर रहे है, देखेंगे, जैसे मैं आपको पता चुकी हूँ, keyword prominence वाला principle, अगर आपने वो नहीं देखा तो वीडियो आपको मिल जाएगी, previously यह अब भी हमारे SERP पर हम कुछ भी टाइब कर रहे है, यानि search engine result page पर कुछ भी जो हमारे results हा रहे है, उसमें सबसे पहले जो website का देख रहा है, वो हमें URL देख रहा है, उसके बाद में इसे हम title कहते हैं, इसकी भी मैं बात करूंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में particularly मैं बात हैं, यह देख लेते हैं, सबसे पहले यह मैंने कुछ जो keywords हमने last videos में निकाले थे, यह कुछ keywords हैं, जो मैंने yellow mark की हैं, वो मेरे main keywords हैं, और इन में भी ना मैं क्या करती हूँ, primary और secondary keywords जैसे मैं आपको बताया था, primary keyword मतलब एक ही मेरा keyword होगा, mostly मैं एक ही रखती हूँ, आप हैं, तो दो भी रख सकते हैं, तो यह जो oranges है, यह मेरा primary keyword हो गया है, और उसके बाद में यह जो yellow वाले हैं, यह मेरे secondary keywords है, ठीक है, primary keyword मतलब जो मेरे बहुत जादा important है, ठीक है, तो मैं एक काम करती हूँ, यह वाला जो मेरा particular keyword है, इसको मैं primary कर देती हूँ, क्योंकि यह मेर primary keyword हो गया, इसके आगे में P लगा देती हूँ, चीक है, और बाकी उसके अलावा, यह सभी के सभी मेरे secondary keywords हो गया, चीक है, तो यह मैंने यहाँ पर put कर दिया, ओके जी, तो यह मेरा primary keyword है, अब हम यहाँ पर बात कर रहे थे, कि URL जब भी आपको किसी web page का optimize करना है, तो क्या- में put करना है, क्योंकि जैसा कि मैं बता चुकी हो, prominence वाले principle के time की, जितना height पर, यानि जितने सबसे उपर जो आपका keyword रहेगा, आपके source code में, या फिर मैं कहूं, आपके serve पर, उसके rank होने की chances बढ़ेंगे, तो आपका primary, यानि जो main keyword है, उसे हम URL में put करेंगे, क्योंकि पर आपका URL इदिखेगा, उसके अलावा, जब भी अगर मान लीजिए, जैसे मैंने housekeeping की बात की housekeeping in Delhi, तो housekeeping in Delhi, इनको अब हमें space से हम separate नहीं कर सकते, URL में space नहीं आता, तो इसलिए URL में आपको सिर्फ और सिर्फ hyphens यूज करना है, आपको underscores, या फिर comma, या फिर slash, ये देखेगा और कोई उसे easily पढ़ सकता है, बहुत जादा लंबा आपका URL नहीं होना चाहिए, तो length का बिलकुल आपको ध्यान रखना है, और short हो और बहुत ही जादा precise हो, precise मतलब कम शब्दों में आप बिलकुल कह सकता है, show कर दे कि आपकी web page पर किस तरह का content पढ़ा है, क्य URL होना चाहिए, हमेशा अपने URL में आप lowercase letters का use कीजिए, कभी भी uppercase यानि जो हमारे बड़ी ABCD, वो यूज नहीं करना है, आपको lowercases यूज करना है, उसी के साथ ही कोई भी propositions या फिर कोई भी articles आपको यूज नहीं करना है, जैसे a, and, the, in, at, इसका भी आप यूज ना करे करेंगे, जैसे अब आप देखिए, कि ये मेरा main keyword है, मतलब मेरा primary keyword है, तो मैं इसको definitely use करने वाली हूँ, तो एक बर मैं इसको copy कर लेती हूँ, नोट पैड पे मैं आपको अपना URL जो है, शो करती हूँ, उससे पहले एक काम करते है, कोई website अपन open कर लेते हैं, चीके जी, त तो अब इसका जो current URL है, अगर मैं इसको open करती हूँ, तो ये particularly मेरा URL है, इसको मैं copy कर लेती हूँ, इसी को ही मैं अपने keyword के according optimize करूँगी, चीके, तो मैं इसको यहाँ पर put कर लेती हूँ, कि ये है मेरा current URL, मतलब अभी जो मेरी website पर URL इस page पर लगा हुआ है, वो ये है, ची तो suggested URL मैं थोड़ा सा इस तरह से लिखूंगी, कि www. ये mask of services है, तो ये तो मेरा domain name है, इसको मैं change नहीं कर सकती, लेकिन ही जो पीछे वाला है, हमारा slug है, इसको मैं definitely change कर सकती हूँ, तो अब यहाँ पर मैं use लोंगी मेरे keyword का, keyword मेरा, जो primary keyword मुझे इसमें use करना है, तो housekeeping services in Delhi ये मेरा primary keyword है, इसको मैं copy कर लेती हूँ, और यहाँ पर paste कर देती हूँ, एक बार, देखिए, spaces जो है, URL में count नहीं होता है, मैं बता चुकी हूँ, और मैं यहाँ से in भी हटा देती हूँ, अब मैंने जिसे आपको बताया, कि मैं hyphen यहाँ पर use करूंगी, तो ये देखिए, simply मैंने यहाँ पर क्या किया, sttp, जो मेरा www.mescop services.in, slash आया और ये मेरा slug आ गया, slug आप थोड़ा सा focus करेंगे इस पर, तो मैंने यहाँ पर simply क्या लिखा है, housekeeping services in Delhi, और इसमें मेरा जो primary keyword है, वो आ चुका है, और आप देखेंगे कि जितना भी जो मेरा URL है, वो सब के सब lower cases में है, वही आपको रखना है, और यहाँ पर हमारा primary keyword आ गया है, hyphen मैंने यूज किया है, और कोई character मैंने यूज नहीं किया है, तो यह यहाँ पर मेरा एक suggested URL होगा, अब इसी तरीके से आपको अपनी website पर जितने भी जो pages है, उन सब के URL को optimize करना पड़ेगा, उसी के साथ ही अगर आपका कोई contact us का page है, services का page है, तो ऐसे में आप वहाँ पर about us या services या contact us, ये भी words लिख सकते हैं, साथ में, और आप यहाँ पर एक चीज नोटिस करेंगे, तो यह काफी short मैंने URL लिया है, आपको भी यही करना है, क्योंकि जैसा आप हमने देखा, कई सारे URLs ऐसे थे जो की cut हो रहे थे बीच में, तो वो हमारे साथ ना हो, इसलिए हम जो हमारे URLs होंगे, उनको short and precise रखेंगे, अब चलिए, अगर हमारी coding में website है, तो यह हम recommend कर देंगे, हमारी SEO report में डाल देंगे, यह change करने के लिए हमारे developer को बोल देंगे, लेकिन अगर आपकी WordPress website है, तो उस अब जैसे for example, let's say, यह XYZ मेरे नाम का एक page है, मैंने सर्फ एक randomly page बनाया है, जिससे मैं आपको दिखा सकूँ, इस page को मैंने कर लेना है open, यह page open हो गया, अभी आपको हो सकता है कि थोड़ा से इसका interface different लग रहा हो, क्योंकि मेरे काई सारे plugins installed है, तो इसी लिए आपको पर आना है, महाँ पर all pages में जाना है, जिस भी page का आपको URL optimize करना है, उसको open करना है, और फिर यह जो settings वाला option है, इस पर हम करेंगे click, settings में यह जो page वाला option है, तो मैं इसमें scroll down करूंगी और आपको search करना है permalink, यह देखिए permalink आप देख रहे हैं, तो जो मेरा आगे का domain name वो तो change नहीं होगा, लेकिन मैं जो slug है, यानि domain name के बाद वाला part वो यहाँ पर optimize कर सकती हूँ, तो example जैसे मैं ले ले लेती हूँ, यही मेरा page का URL है, तो मैं इसको यहाँ पर as it is, जो slug वाला part है, slug वाला part यहाँ से होगा, dot in या dot com के बाद में जो part होता है URL में, उसे ह slug कहते हैं, तो slug को मैंने किया copy, और यहाँ पर मैं इसको कर दूँगी page, तो मेरा slug यह हो गया, तो यह देखेंगे, तो जैसे अभी मेरा इसका gyanum, मतलब एक मैंने sample website यहाँ पर ली हुई है, तो उसको पहरी मैं आपको सारी practice करके बताऊंगी, तो यह आप देखेंगे, यह मेरी यहाँ पर website है, website पर यह XYZ हमारा page था, जिसको मैंने change किया, यह देख सकते हैं आप, इसको मैं open करूंगी, तो इसका URL जो है, यह change हो चुका है, जो मैंने महाँ पर URL पुट किया था, वो यहाँ पर आ चुका है, तो इस तरह से आप अपनी WordPress website पर अपना URL यानि अप अपनी webpages का URL चेंज करके, उसे optimize करके SEO friendly बना सकते हो, और यह एक factor है, जो की definitely consider होता है, जब भी आपकी website की ranking decide होती है, तो यह बहुत ही ज़्यादा जरूरी step है, आने वाली videos में हम और भी कई factors की बात करेंगे, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे title tag की, या फिर मैं कहूं meta title की, यह एक important tag होता है, जिसे हमें optimize करना ही होता है, जब भी हम किसी website का SEO करते हैं, और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको practically यह करके भी बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप एक webpage का title change कर सकते हैं, और आखि जलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, जाता मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं, आपकी webpages के title tag की, यानि जब भी आपको Google पर कुछ भी type करते हों, तो आपको बहुत सारे results मिलते हैं, तो उन results के दौरान जो आपको वहाँ पर webpage दिखता है, उस webpage पर जो title लिखा कर सकते हैं, जैसे मैं अगें एक keyword यहां पर type कर रहे हूं, that is buy furniture online, चीक है, buy furniture online यहां पर type किया, तो यह तो हमारी सारी ads आगी है, वैसे ads में भी आपको title देख रहा है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा clear vision देरा चाहती हूं, तो देखे, यह मेरी website, one number पर आई, तो इस website का यह यहां पर है URL, चीक है, यह आप देखेंगे, www.pepperfryer.com furniture, यह मेरा एक particular URL है, लेकिन यह जो आप यहां पर देख रहे हैं, यह मेरे इस webpage का title है, चीक है, buy wooden furniture for home online in India, paperfryer, चीक है, तो यह मेरा क्या है, title है, दूसरी हम website पर आते है, urban letter, तो urban letter में आप देखेंगे, तो यह मेरा title है, चीक है, यह जो blue blue, आपको bold letters में देख रहा है, यह मेरा title है, आप इसको optimize करना क्यों जरूरी है, क्योंकि पहली चीज़, जब भी हमारा audience, मान लीज़े हमारी website rank भी कर रहे है, फर्स पेज पर, लेकिन उस फर्स पेज पे भी, उन सारी website में से, web pages में से, audience हमारी website को क्ल लिखेंगे, enticing, creative अगर हम title लिखेंगे न, तो chances बढ़ जाएंगे कि हमारी audience के impression के बाद में CTR यानी click through rate हमारी बढ़े, उसके लावा ये दिखिए, ये title है, चीक है, ये title है, उसके अलावा title को देखने का तरीका, कि simply इस website को आपने open किया, चीक है, जैसे मैं दो तीन यहा ये जो दिखाई दे रहा है, ये जो विंडो यहां पर जो लिखा हुआ है, ये भी मेरा title है, ठीक है, आप देख सकते हैं, furniture online by wooden furniture for home and online, ये मेरा title है, उसके अलावा आप देखेंगे, तो यहां पर भी मेरा title मुझे शो हो रहा है, चीक है, कई बार ये अलग अलग भी show होता ह है, क्योंकि जो हमारा basically server है, जो हमारा browser है, वो हमारी website के कहीं से भी वो title जो है, पिक कर लेता है, तो इसलिए title को हम खुद से optimize करते हैं, कि जो हम चाहते हैं, वही हमारी audience को दिखें, ना कि server के recording देखें, ठीक है, और एक और चीज में आपको दिखाते हूं कि source code में भी हमार F का मतलग, इस source code में धूंडने की, यानि F for find करने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहां पर मैं simply लिखूंगी title, चीक है, टाइटल में लिखूंगी तो यह देखिए, यहां पर यह एक line आ गई, जिसमें मेरा title लिखा हुआ है, चीक है, यह title इसे बंध है, यह देखिए, furniture online by wooden furniture for home online in India and pepper fry, और यही title अभी हमने देखा कि यही हमारे बहार था, यानि हमारे सर्ब पर भी यही शो रहा था, चीक है, तो यहां पर आप title देख सकते हैं, और एक और चीज में आपको बताना चाहूंगी कि काफी top पर यह हमारा title रहता है, इसलिए title को optimize करना जरूरी है, क्योंक आप अपने किसी भी वेब पेज के title को optimize करेंगे, तो उसमें आपको क्या-क्या चीज में ध्यान रखनी है, या फिर मैं कहूं optimize करेंगी कैसे-कैसे उसे SEO friendly बनाएंगे, जिससे हमारी website की ranking बढ़े, तो देखिए, सबसे पहरे आपको ध्यान रखना है, कि जो भी आपका primary keyword है वो आपके title में आना चाहिए, देखिए, already मैं बता चुकी हूँ कि URL में हम primary keyword रखेंगे, और primary keyword को और हम कहां रखेंगे, हमारे title में रखेंगे, चीके, उसी के साथ ही, title में आपके keyword के आने के साथ ही, आपकी brand name भी आना चाहिए, क्योंकि ultimately हमारा goal क्या है, हमें सिर्फ short term sales चाहिए, हमें हमारी brand image भी create करनी है, लोग हमारी brand को जाने, तो इसी लिए हम अपने title में, अपने keyword के साथ साथ, पूरा एक अच्छा से sentence बनाएंगे, और उसके साथ में हमारा brand name भी लिखेंगे, चीके, brand name मतर्, जैसे हमारे WS Qubetek, अभी हमने देखा, तो paper fry हमारा brand name था, तो इन्होंने अपना basically जो brand name था, वो अपने title में डाल रखा था, ठीके, तो brand name के साथ साथ हम अपना primary keyword उसमें put करेंगे, उसी के साथ साथ कई लोग ये गलती करते हैं, कि एक से जादा अपने keywords जो है, वो put करने की कोशिश करते हैं, title में, और सोचते हैं, कि हमारा जो web page है वो rank कर जाएगा, दो keywords हम put करेंगे, तो दोनों पर ranking की chances बढ़ेंगे, देखिए गलती नहीं करनी है, हमें एक limit भी मैं आपको बताऊंगी, कि कितनी limit होती है characters की और उसको कैसे check करते हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए, हम मैं आपको यही बोलूँगी, कि एक ही long tail keyword आप अपने title में put कीजिए, उसी के साथ ही यह भी चीज धियान रखिए, अगर आपकी website पर कुछ ऐसे pages हैं, जिनके title same है, तो उनके title different, different आपको लिखने हैं, again, जैसे मैं आपको बताया था, कि keyword cannibalism हमें नहीं करना है, keyword cannibalism मतलब, जब हमारे एक से जादा web pages, हमारी website के, व पर एक से जादा pages का नहीं आपको रखना है, उसी के साथी creative कुछ title रखना है, कुछ catchy रखना है, कुछ आप उसमें direct call to action डाल सकते हो, for example, heavy discounts on something, at best prices, hassle free, इस तरह के कुछ call to actions हम डाल सकते हैं, जिससे कि हमारी audience जो है, काफी जादा entice हो, और हमारी website पर web page पर क्लिक करें, अगर मैं characters की बात करूं, तो characters में बोला जाता था कि 6 to 65 characters होने चाहिए, लेकिन अभी Google ने pixels का एक system निकाला है, pixels का मतलब क्या होता है, जैसे कि example में आपको बता देती हूं, कि जैसे हमारा एक letter है A, यानि A for apple, और एक है I for ice cream, चीक है, दोनों letters पर अगर थोड़ा सा focus तो A, भली दोनों A के characters हैं, लेकिन A जो है वो काफी जगा cover कर रहा है, काफी space cover कर रहा है, I उसके comparison में कम space cover कर रहा है, तो इसी लिए जो A है हमारा, वो जादा pixel का cover करेगा, और I जो है वो कम pixel करेगा, तो अगर मेरा कोई ऐसा title है, अगर मैं I, I बार बार यूज कर रही हू तो इसी लिए अब हम characters को count करते हैं, तो कैसे करते हैं, चलिए देखते हैं, ताइटल के pixels चेक करने के लिए मैं जा रही हूँ, to the web.com, यह आप कॉपी कर सकते हैं, इस tool के मैं काफी help लेने वाली हो, और मैं actual में भी लेती हूँ, that is to the web.com, यह एक website है जहाँ पर आपको different tools मि option दिख रहा है, उसके अलावा test titles, meta description, visibility in Google, इसको मैं क्लिक करने वाली हूँ, और यह क्लिक करने के बाद में, scroll down जैसी आप करेंगे, तो यह देखे, page title का option है, अब यहाँ पर आप अपना title लिख कर देख सकते हैं, और देख सकते हैं, कि उसके कितने pixels हैं, चीक है, so जैसे मै अपना यहाँ पर जो मैंने अभी keyword, जैसे last video मैं भी लिया था, मैं यह वाले keyword को लेने वाली हूँ, that is housekeeping services in Delhi, चीक है, तो मैं कुछ एक अच्छा सा sentence बनाने की कोशिश करती हूँ, और इसमें मैं अपना brand name मी डालूँगी, और for example, मतब ऐसे हम imagine कर लेते हैं, कि हमारी जो company है उसका नाम है, urban city, चीक है, urban city, जैसे urban club है ना, तो मैंने थोड़ा सा उसको copy करने कोशिश के, तो urban city मेरी जो particular, मेरी जो website है, या फिर मेरी brand है, या फिर मेरी जो business है, उसका नाम है, चीक है, यह मैं सर्फ imagine कर रही हूँ, hypothetical situation है, चीक है, यह मेरा main keyword हो गया, मैं इसको देख ले है, मैं इसको एक बाद जूम कर देती हूँ, चीक है, book hassle-free housekeeping services in Delhi, अब यहाँ पर देखेंगे, तो मेरा main keyword था, यानी मेरा primary keyword था, यहाँ पर आचुका है, मेरा brand name आचुका है, उसके साथ ही मैंने इसको short and sweet रखा है, और साथ ही मैंने कुछ भी extra लिखने कोशिन देखी है, औ आप यहाँ पर housekeeping services बूक कर सकते हो, अब यहाँ पर देखोगे, तो यहाँ पर लिखा रहा है, कि Your Paste Title is an acceptable length, अब अच्छ फार लेंद कितनी होनी चाहिए, तो देखें मैं कुछ यहाँ पर keyword आखेंगे, तो यहाँ पर यहाँ बता देगा, तो यहाँ बतादेगा, तो यहाँ एकदम मेरा सही title मैंने लिखा है, आप इसको change कर सकते हैं, लेकिन जो मैंने कुछ चीजे यहां पर आपको बताई हैं, कि आपका primary keyword होना चाहिए, short होना चाहिए, pixels के under होना चाहिए, तो वो चीजे आपको ध्यान रखते हैं, बाकि आप इसको अपने according optimize कर सकते हैं, और दो ची होती हूँ, तो देखो typical desktop result, कि सर्फ पर जब मेरा particular यह title देखेगा, तो यह कैसे देखेगा, यह इस तरह से देखेगा, कि book hassle-free housekeeping services in Delhi, urban city, और mobile में जब कोई सर्च करेगा, google search पर, तो उसे कुछ इस तरह से देखेगा, कि book hassle-free housekeeping services in Delhi and urban city, जी कै, so यह आपने देखा, हमने simply हमा लिखेंगे कि title, इसी page का अब हमें title क्या लिखना है, तो title हम क्या लिखेंगे, जो मैंने अभी यहाँ पर आपके लिए लिखा है, आप यहीं पर ही check कर सकते हैं, यहीं पर ही आप अपनी practice कर सकते हैं, जिससे कि आपको पता रहे कि कितने pixels हमें यूज करने हैं, तो यह मेरा इस particular जो मेरी page है, इस particular page के लिए मेरा यह title हो गया, अब चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि आखिर WordPress में हम अपने title को कैसे change करेंगे, चीके, तो इसके लिए सबसे पहले आपको यह एक plugin है, जो इंस्टॉल करना पड़ेगा, काफी अच्छा plugin है, वैसे तो Yoast भी हमारे प चीके, जब आप यह install कर लेंगे, तब आपको simply आना है अपने pages में, चीके, तो एक-एक page का हम title लिखने वाले हैं, तो all pages में आप आजाएए, पहले मैंने यह वाला page लिया था XYZ, तो मैं अभी भी इसी को ही ले रही हूँ, चीके, अब यहाँ पर आप देखेंगे, कि जब आपका AIO SEO यानि all-in-one SEO इंस्टाल हो जाएगा, तो यह आप देखेंगे, कि आपके page जो है, उनके आगे यह इस तरह से ही, यह symbol आ रहा है, title description, तो XYZ यह जो मेरा page है, इस पर मैं जाती हूँ, और यह जो यहाँ पर एक title लिखा हुआ है, यह जो देख सकते हैं, आप यहाँ लिखा था, जैसी यह वाला title था, चीके, तो मैं इसी को example ले रही हूँ, तो इसी को ही, अब मैं जाके वहाँ पर कर दूँगी, paste, तो यह देखिए, यह title वाला option है, तो मैं इसको यहाँ पर title में लिख देती हूँ, और title लिखने के बाद में, यह जो OK वाला button है, जो green sign आ इस पर मैं कर दूँगी, चीके, तो अब आप देखेंगे कि यह मेरा title यहाँ पर change हो गया है, चीके, यहाँ पर यह हमने apply कर दिया है, चीके, अब मैं इसी page को एक बार open करके देख लेती हूँ, तो यह अभी particular जो है, live नहीं है, वेबसाइट, तो यह XYZ page था, तो मैं आपक shipping services in Delhi, urban city, यहाँ पर हो चुका है, चीके, तो यह देखिए, हमने यहाँ पर हमारा title successfully यहाँ पर apply कर लिया है, जो भी चीजे मैं आपको इस वीडियो में बताई, वो धिहान रखनी है आपको जब भी आप title optimize करें, अब यह चीज जो हमने इस page के लिए किये, यही चीज आपक इसका title लिखना है, और उसे change करना है, और साथ ही हमने यहाँ पर बात किये, ऐसे tool के जिससे आप अपने title का pixel चेक कर सकते हो, नेक्स्ट वीडियो में और भी कई factors को हम consider करेंगे, और भी चीज़ें optimize करेंगे, तो बने रही है इसी तरह से WSQTik के साथ, आज की इस वीडियो फिर वीडियो को शुरू करते हैं, और जानते हैं, meta description के बारे में, जैसा हमने बात की, आज हम SEO का एक और important factor consider करने जा रहे हैं, जैसा मैं अल्रेडी बता चुकी हूँ कि बहुत सारे ऐसे factors होते हैं, जिनको Google consider करता है, जब भी वो आपकी website की ranking decide करता है, तो इसी लिए, आज हम एक ऐसे factor की बात करेंगे, जो कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये एक important factor है, कुछ लोग बोलते हैं कि Google ये consider नहीं करता है, लेकिन देखिए, मेरा ये मानना है कि जो भी चीज search engine result page पर visible हो रही है, दिख रही है, हमें उसे हर चीज को optimize करना चाहिए, तो meta description क्या होता है, पहले उसकी बात कर लेते हैं, एक काम करते हैं, मैं आपको दिखाती ही हूँ कि क्या होता है meta description, जैसे जब भी हम कुछ भी type करते हैं Google पर या किसी भी search engine पर, जैसे मैंने एक keyword type किया buy furniture online, तो ये यहाँ पर हमें बहुत सारे results लिखते हैं, इन results को आप ध्यान से देखेंगे, तो results में बहुत सारे मुझे web pages मिल रहे हैं, यहाँ पर मुझे कुछ ads भी मिल रही हैं, यहाँ पर, तो अब आप देखेंगे, तो यह जो particular चीज है, यह आपका URL हो गया, और यह जो आपका bold letters में, blue color में लिखा हुआ, यह आपका title हो गया, इसकी already मैं बात कर चुकी हूँ, नई वीडियो देखी, तो description box से आपको playlist का link मिल जाएगा, जहाँ पर आगर एक एक वीडियो देखो, एक भी मिस्मत करना, तो यह title क्या होता है, कैसो optimize करते हैं, सारी चीज में बता चुकी हूँ, अब title और URL के just बाद में, यह जो एक description होता है, इस particular web page का, उसे ही हम कहता है meta description, basically meta description यह बताता है, कि इस web page पर क्या चीज है, अगर आपकी website पर, या फिर आपकी web pages पर meta description अड़ेड नहीं है, तो Google आपके, जो भी आपकी web page पर content पढ़ा है, उसमें से कोई भी जो topic है, वो ले लेगा, और meta description उसको बना देगा, तो इसलिए हम चाहते हैं, कि Google खुद से ह meta description ना बनाएं, क्योंकि हम बेटर बता पाएंगे, हमारी audience को कि ये web page किस बारे में है, चीके, उसके अलावा ये दूसरा example लेते हैं, तो ये हमारे title हो गया, ये URL हो गया, और इसके नीचे ये जो आप देख रहे हैं, ये मेरा meta description है, चीके, अब यहाँ पर क्या है, पाएं, मेरा जो keyword है, that is buy furniture online, जहां जहां buy furniture online आया है, उसको bold कर दिया है, गूगल ने, चीके, आप देख सकते हैं, आपर की furniture online, buy furniture online, उसको highlight कर दिया है, तो ये भी एक important feature है, हमारे SERP का, जिसके लिए हमें meta description को optimize करना बहुत ही ज़्यादर सरूरी हो जाता है, और I think अब ये sheet मैंने बनाई थी, जहां पर मैंने कुछ यहां पर keywords निकाले थे, और ये मेरे brand का, मैंने hypothetical एक नाम दे दिया है, brand का नाम है Urban City, चीक है, so ये मेरा primary keyword था, उसके अलावा बाकी ये मेरे focus keywords, focus keywords मतला इन keywords पर मुझे focus करना है, तो अब ऐसा कुछ भी नहीं है, कि यहां पर आ description लिखेंगे, इन keywords का use करने के साथ साथ, हमें meta description का, जो creativity है, हमारी meta description में वो जरूर दिखानी है, क्योंकि keywords में ही, अभी जैसे कुछ के, आप यहां पर ideas भी देख सकते हो, कि buy furniture online, India's largest home shopping destination, offering a wide range of home and office furniture online, दूसरे का, इसका आप देखेंगे, तो यहां पर up to 5 years warranty, for the bedroom, affordable range, तो आपकी audience entice, और इस page पर click करें, यहां पर आप देख सकते हैं, तो इनोंने भी यह कुछ stars बनाया हुए, ऐसी कुछ चीज़ें आप कर सकते हैं, जिससे की वो catchy लगे, जैसे की यह वाला IKEA आइकिया आप देखेंगे, तो at IKEA we believe furniture should create a better everyday life, तो यहां पर कुछ दिया हुआ हुआ ह इंडिया लगे furniture store, exclusive range, तो इस तरह आजे कुछ ऐसा catchy words आपके description होने चाहिए, जिससे की आपकी audience पर click करें, अब बात कर लेते हैं, हमारी कितनी length होनी चाहिए description की, क्योंकि अब आप देखेंगे, यहां पर थोड़ा सा focus करेंगे, तो यहां पर कई सारे description बीच में ही cut हो रह है, कुछ भी नहीं cut रहा है, और लेकिन यह बाकियों के description है, वो cut हो रहे हैं, तो इसलिए हमें length का धियान बिल्कुल रखना है, तो अब कितनी length रखें, तो इसके लिए मैं आपको उसी tool कर ले जाना चाहूंगी, जिसके आमने last video में बात की ती, कौन सा tool ता, याद करो, व जो साइड आएगे, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं, तो to the web पर जाकर भी मैं आपको बताया था, यहां पर जाकर भी आपकर सकते हैं, तो pixel checker definitely आप लिख सकते हैं, आप scroll down जैसी हम करेंगे, तो यह देखिए, यह meta description आ गया, अब यहाँ पर आपको एक ऐसा description लिखना है, जो क आपके business से related हो, थोड़ा सा catchy हो, और definitely उसमें आपके focus keywords, important keywords आएगे, चलिए, आप थोड़ा सा लिखना शुरू करते हैं, अब meta description हो सकता है, आपको यह लगे, यह तो content writer का काम है, देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, हमें hardy यहाँ पर कुछ डेट्सों से भी कम words लिखने है, 100 words क आस-पास लिखने हैं हमें, और उसमें भी हम content writer के पास नहीं जा सकते हैं, यह हम खुदी कर सकते हैं, चीक है, जैसे मैं हमीशा बोलती हूं कि digital marketer अगर आपको बनना है तो आप में थोड़े से graphic designers के, थोड़े से content writer के, यह कुछ, थोड़े से developer के, यह कुछ attributes आप में जरू आप थोड़ा साना हमें यहां पर creative होना पड़ेगा, creative होने के लिए, सबसे पहले मैं starting करूंगी, मैं ऐसे कर सते हूं starting, जैसे if you are looking for this XYZ service, do you want this XYZ service, तो इस तरह से आप start कर सकते हैं, जिससे वो थोड़ा catchy लगे, चीक है, तो अब मैं यहां पर थोड़ा से लिखना शुरू price, then urban city is a perfect platform for you, book now, चीक है, so मैंने यहां पर अब देखींगे, आप थोड़ा सा focus करेंगे, तो मैंने यहां पर मेरे दो major जो keywords हैं, उनको consider करने कुशिश किये, देखिए, home cleaning services आ गया, housekeeping services आ गया, चीक है, house cleaning services, Delhi, Delhi भी word यहां पर आ गया, चीक है, और मैं चाहूं तो यहां पर यह acceptable length है, क्योंकि मैं आपको बता देती हूं कि जो कितनी इसकी maximum length होनी चाहिए, so 920 pixels, और मेरा जो यह पूरा जो मैं description लिखा है, यह 894 में है, यानि it's perfect, जीक है, अगर मैं यहां पर characters की बात करूं, तो आपके 100 to 150 के बीच में आपके characters होने चाहिए, लेकिन जैसा मैंने ब difference है, तो इसलिए D जो है, उसका pixel जादा माना जाएगा, O का कम माना जाएगा, तो अगर आपका, जो भी आपने content लिखा है, उसमें अगर छोटे letters जादा है, तो अगर उसका pixels काम होगा, भली characters जादा हों, लेकिन अगर आपके कुछ बड़े letters हैं, जैसे A हो गया, K हो गया, जैसे Z हो गया, तो definitely आपके content के pixels बढ़ जाएगे, तो इसलिए आज कल SEO में, pixels को ही बहुत जादा किया जाता है, तो यह perfect acceptable length है, यहाँ पर जो जो मैं आपको चीजने बताएं, keywords हमारे आ रहे हैं, कम से कम 3-4 keywords मैंने यहाँ पर cover करने कोशिश की है, brand name मैंने डाला है, साथ ही आपको यह desktop result भी दिख रहा है, उपर जाएंगे आप, scroll up करेंगे, कि यह किस तरह से देखेगा, देखिए, अगर मैं इसको, मैं एक example दे देती हूँ, कि क्यों हमें limit याद रखनी है, तो मैंने जैसे 920 pixels से जादा यहाँ पर कुछ description लिखा है, तो आप देखेंगे, तो यह आपर देखेंगे, यह cut हो रहा है, यह phone, अगर कोई mobile result देखेगा, तो वहाँ पर भी cut होगा, और यह desktop result में भी cut हो रहा है, तो इसलिए मैं 920 pixels से ही कम रखूंगी अपने description को, तो यह देखेंगे, मैं इसको हटा देती हूँ, तो देखेंगे, एकदम perfectly, मेरा यह जो यहाँ पर desktop result है, description है, यह यहाँ पर आ रहा है, चीक है, so I hope आपने यह देखा होगा कि किस तरह से हम description लेख सकते हैं, आप इस description को already जैसे मैं आपको title add करना पताया था, WordPress में, वैसे ही आप कर सकते हैं, एक बार मैं फिर से बता देती हूँ, तो इसके लिए सबसे पहले आपको all in one SEO plugin डाउनलोड करना पड़ेगा, वो करने के बाद में जब आप all pages पर जाएंगे, तो जिस भी page पर, जैसे यह XYZ page मैं आड किया था, just to show you, तो इसका title मैं already आड कर चुकी हूँ, तो यहाँ पर जब आप AI SEO डाउनलोड करोगे, तो यह देखिए इस तरह से details आ जाएगा, यह जो green tick है, इसको हम कर देंगे, click, चीके, यह करने के बाद मैं apply किया, और अब हम back आ जाएंगे, और हमारा जो description है, वो यहाँ पर लग चुका है, चीके, यह देखिए, description यहाँ पर perfectly लग चुका है, चीके, इस video में, basically हमने देखा कि किस तरह से आप अपनी video का description लगा सकत हैं, and क्या के चीज़ें ध्यान लखनी है, देखिए, this is one of the factor, ऐसा नहीं है, कि आपने description अच्छा लग लिए, title अच्छा लिए, तो ऐसा नहीं बोल सकता है, हमकी ranking अच्छी हो जाएगी, बहुत सारी चीज़ें हैं, जिस पर अभी हमें काम करना है, बहुत सारी ऐसी है, तो इसलिए मैं बारवर कह रही हूं, कि WSQTX को सब्सक्राइब करके रखो, जिससे एक भी वीडियो आप से मिसना हो, complete course है, तो complete course को वैसे ही आप फॉलो कीजिए, और साथ साथ में ये practice भी करते रही है, जब भी आपको एक्जाम देने चाहते थे, तो हर टीचर की यह करना आसान हो जाए, वैसे ही, जब भी हम किसी भी website का SEO करते हैं, तो हम ये चीज़ ध्यान रखते हैं, कि उस website का content readable हो, proper pointers के साथ हो, या फिर मैं कहूं, proper headings के साथ में हो, तो किसी भी webpage के content को proper headings के साथ कैसे रिखा जाए, कैसे उसको सही किया जाए, जिससे वो हमारे user के ल ये काफी readable बन जाए, और दोनों का ही experience काफी अच्छा रहे, और ये on-page SEO का एक बहुत important factor भी है, तो इस video में हम बात करने वाले हैं headings की, तो चले फिर देखते हैं, जानते हैं कि headings क्या हैं, कैसे हम उने optimize कर सकते हैं, तो आज हम बात करने वाले हैं, आपके webpage के content की headings की, द सकते हैं, उसमें proper headings होती हैं, फिर उसकी sub categories होती हैं, वैसे ही, जब भी किसी webpage पर कोई भी content पढ़ा रहता है, हम चाहेंगे कि वो काफी अच्छा हो, readable हो, तो उसके लिए उसे भी headings में convert करना, change करना काफी जरूरी होता है, चलिए, कुछ अच्छा पहले content देख लेते हैं, proper headings देख लेते हैं, फिर इनकी बात करेंगे कि यह हम कैसे कर सकते हैं, जिसे मैं आपके साथ share कर रही हूं, हमारी ही company की दो websites हैं, तो आप देखेंगे, तो जैसे यह एक IIP Academy, इसका यह जो हमारा particular page है, तो यह WordPress CMS training से related है, चीक है, तो पहले तो URL देख लेते हैं, तो URL इसका optimized है, definitely, अब आप इसके content पर थोड़ा सा नजर डालिए, तो content पर देखेंगे, तो यह देखेंगे, यहाँ पर इसकी heading दली हुई है, heading के बाद में थोड़ा हम जाएंगे, तो एक और यह bold letter में एक line दली हुई है, उसके अलावा कुछ information है, और फिर हमारी यहाँ पर कुछ और headings डली हुई है, जिनको हम सब headings कह सकते हैं, तो अब आप इस पूरी website को अगर देखेंगे, तो यहाँ पर जो content परना है, वो काफी मेरे लिए easy है, तो मेरे लिए काफी easy है इस content को परना, क्योंकि यहाँ पर wordpress related, जो भी information चाहिए, चाहिए मैं career की बात करूँ, चाहिए मै इसके introduction की particular content की बात करो, तो काफी बहतरी मुझे यह लग रहा है, चीक है, ऐसे ही मैं आपको एक दूसरा page दिखा देती हूँ, यहाँ पर भी जैसे wordpress की बात हुई हुई है, तो यह देखे, wordpress training पहले यह heading डली हुई है, उस heading के बात में, जो information मुझे इस heading से related चाहिए, वो user की तरह से की जो audience मेरी website पर आएगी, उसके लिए ही कितना systematic दिख रहा है, तो अगर मैं उस तरहीके से देखूँ, तो काफी अच्छा मुझे content दिख रहा है, लेकिन क्या हमारा जो search engine का crawler होगा, क्या उसे भी यह चीज इतनी ही systematic लगेगी, इसके लिए हम अपनी headings को optimize करत हैं, जिने हम heading tags बोलते हैं, अब यह होते क्या है, इसके लिए एक बार इसी web page के source code पर चलते हैं, चीक है, तो उसके लिए हम press करें के control U, control U press करने के बाद में यह देखी, इस तरह से coding आ जाएगी, यह सारी HTML में है, तो HTML में अब हमें यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर क्य code पर चाकर देखूंगी कि क्या मेरे crawler को भी इसी तरह से यह देखेगा, या फिर कुछ डिफरेंट देखेगा, तो यह मेरा source code आगया है, इसमें अगर आपको कुछ find करना है, तो control F हम put करते हैं, यानि find, अब यहाँ पर आपको heading find out करने के लिए, क्या heading डली हुई है, क्या अब आप देखेंगे, तो यहाँ पर यह H1 डला हुआ है, बेसिकली यह H1 क्या है, यानि पहली heading, यानि main heading, H1 का मतलब होता है, main heading, तो main heading क्या डली हुई है, WordPress training slash course in Jodhpur, और मैं यहाँ कर देखती हूँ, तो यह चीज सही है, यह मेरी क्या है, heading है, main heading है, अब अगर इसको द यह first heading डली हुई है, तो इसका मतलब crawler को भी यही मेरी main heading डिखेगी, अब सवाल आता है, कि आखिर हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे है, क्यों जरूरी है, यह heading या फिर नहीं, चीक है, तो देखिए, पहला जबाब में इसका दे चुकी हूँ, हमारे user का readability बढ़ाने के हम यहाँ पर यह headings, different, different, different topics यहाँ पर लिखते हैं, दूसरा जवाब इसका यह है, कि जो हमारा crawler है, वो आए और better read करके हमारे content को जाए, क्योंकि अगर हमारी web page पर एक systematic content होगा, with headings, with proper topics, with proper points, तो definitely उस content को एक वो priority पर रखेगा, और हैंस हमारी ranking बढ़ेगी, क्योंकि 2022 की आज अगर मैं बात करूँ, तो सबसे important चीज, जो आप कर सकते हो SEO में, वो है कि अपने website का, अपने webpage का content सुधार सकते हो, चीक है, उसके अलावा कुछ ऐसी चीज हैं, जो आपको पता होनी चाहिए, वो मैं आपको बता देती हूँ, कि total, जो हमारी headings होती है, वो headings हमारी हो होती है, और लास तक होती है, H6, ठीक है, यह मेरी यहाँ पर total six headings होती है, ठीक है, यह आप समझ जाएए, मेंली जो हम focus करते हैं, वो हम H1, H2, H3 पर कर सकते हैं, आप H6 सक भी कर सकते हो, अब focus करने का मतलब क्या है, focus करने का simple सा मतलब है, कि यहाँ पर हम अपने focus keywords को रखन हो, आप चाहें, तो H6 तक भी अपने focus keyword रख सकते हैं, लेकिन as a marketer, हम यहाँ पर H1, H2, H3 पर focus करते हैं, अब यहाँ पर कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान देने की ज़रुरत है, कि आपके web page पर, एक web page पर, एक ही H1 होना चाहिए, H2 कितने भी हो सकते हैं, H3 कितने भी ह हो सकते हैं, H6 भी कितने हो सकते हैं, लेकिन जो H1 होना चाहिए, वो एक ही होना चाहिए, क्योंकि obvious ही बात है, आपको यह essay लिख रहे हैं, तो इसकी जो main heading होगी, main title होगी, वो एक ही होगा, अगर वो multiple है, तो काफी अजीब सा content लगेगा, readability थोड़ी सी हमारी mismatch हो सकती है, हमें basically यह नहीं पता चलेगा कि importance किस बात को देनी है, वैसी ही crawler को, जो हमारा crawler है, वो misguide ना हो, इसलिए हम एक web page पर एक ही H1 रखेंगे, आप उसे check कैसे करना है, मैं आपको बता चुकी हूँ, control U, control F हम दबाएंगे, और यहाँ पर हम यह sign बनाएंगे, मतलब यह bracket बना marketing training, course and job, यानि यह मेरा major, यानि primary keyword है, चीके जी, तो यह आपको कुछ चीजने ध्यान रखती है, ऐसी ही आपके जो different pages है, उनको आप जाकर चेक आउट करोगे, यह machine learning का है, तो मैं इसको एक बाद चेक आउट कर लेती हूँ, थोड़ा सा, चीके, आपके सामने थोड़ा idea ल यहाँ पर यहाँ पर आपको definitely अपना primary keyword जो है, वो पुट करना है, चीके, यह आप अपनी SEO report बनाएंगे on page की, वहाँ पर आप लिखेंगे कि यह particular चीज जो है, मुझे यह heading H1 में चाहिए, या फिर यह जो मुझे H2 में चाहिए, आप इसी तरह से जैसे अभी हमने देखा ह वैसे ही आप यहाँ पर H2 चेक कर सकते हैं, चीके, तो H2 आप देखेंगे तो इस page पर H2 नहीं है, इस वाले page पर मैं एक बार देख लेती हूं, कि है है यहाँ तो देखें यहाँ पर भी एक H2 मुझे देख रहा है, चीके, तो यहाँ पर H2 नहीं है, तो मैं इस page को पर H1 डला हुआ है, उसके बाद में H2 नहीं है, लेकिन डेरेक्ट H3 है, जैसे अभी हमने इस वाली वेबसाइट में देखेंगा, तो यहाँ पर H2 नहीं है, लेकि मैं H3 एक चेक कर लेती हूं, तो चेक्शा है यहाँ पर H3 है, तो यह एक सीक्वेंस ब्रेक हूई है, यान होना चाहिए आपके पूरे source code में यानि पूरी web page पर उसके अलावा h1, h2, h3 इस तरह से sequence में होना चाहिए आपकी headings और दूसरी बात कि जो h1 आप रखेंगे उसमें आपका primary keyword होगा और बागी के आपकी headings में total जो आपके secondary keywords जो बाखी के keywords आपने निकाले हैं वो आपको रखना है और यही चीज आप रिपोर्ट करेंगे अपने डवलपर को या अपने content creator को तो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे आप अपनी headings को optimize करके अपने content को और भी बहतरीन कर सकते हैं user के लिए भी as well as crawler के लिए भी meta keywords SEO के लिए क्या meta keywords important है या नहीं है बहुत सारे SEO experts कहते हैं कि meta keywords तो अभी outdated हो गए हैं इन्हें हमें optimize नहीं करना चाहिए कुछ कहते हैं कि इन्हें consider करना चाहिए तो meta keywords होते क्या हैं सबसे पहले तो यह समझना जरूरी है और साथ ही अब इनकी importance की भी बात करेंगे इसी video में कि क्या यह important है और अगर important है तो कैसे इनको optimize करेंगे यह सारी जो बात है न यह आज की इस video में हम करने वाले हैं चलिए पर देर नहीं करते हैं और जल्दी से video को शुरू करते हैं तो आज जैसा बताया है हम बात करने वाले हैं meta keywords के बारे में सबसे पहले बात करते हैं अखिर यह meta keywords है क्या चीक है तो पहले मैंने अपनी ही website उपन कर लिए सब्सक्राइब करते हैं तो में कुछ ऐसे keywords यानि कुछ ऐसे words डाल रहे हैं जो कि crawler को यह बताएंगे किसी भी search engine के कि यह जो हमारी website है यह जो हमारा web page है यह basically इस बारे में है जैसे कि wskubetec में हमने क्या keywords आ ले हुए हैं कि web development course in jodhpur तो definitely web development course in jodhpur यह हमारा content का part है android training php training java training seo training उसके अलावा digital marketing training तो यह हमारे कुछ ऐसे core keywords है जो कि हमारी website के content से related है जीक है जैसे अगर आपकी मान लीजे travel blog blogs आप लिखते हैं different different cities के बारे में different places के बारे में तो आपकी website से related जो keywords होंगे वो travel blogs right india tourism tourism tourist इस तरह के keywords जो कि हमने keyword research के time में कुछ important keywords find out किये थे यह हमारे कुछ core keywords हो जाएंगे तो सबसे पहली बात यह use किस लिए होता है कि crawlers को यह बताने के लिए कि हमारी webpage पर जो content पर आखिर वो किस बारे में है तो अब सवाल आता है क्या इसे हमें use करना चाहिए क्या हमें meta keywords लगाने चाहिए तो देखिए कि अगर कोई कहता है कि यह तो outdated हो गया इसका कोई फाइदा नहीं है लेकिन एक इतना सा tag है जिसमें आपको simply लिखने हैं कि यह हमारे meta keywords है और यह कुछ core keywords होगे जो कि हम crawler को बता रहे हैं तो इसको लगाने में कुछ हमारा नुकसान तो है नहीं कुछ हमारा disadvantage तो हो नहीं रहा कुछ पैसा खर्च हो नहीं रहा तो ऐसे में मैं आपको suggest करूँगी कि आपको keywords पुट करने चाहिएं लेकिन again सबसे important tip ऐसे नहीं कि बस कुछ भी tags आप डाल दो और कितने भी डाल दो नहीं एक limit decide करो मैं आपको suggest करूँगी कि तीन या चार keyword जो की core आपका जो content है उससे related हो वो आपके page पर जरूर होना चाहिए तो meta keywords basically हमारे crawler को यह बताते हैं कि यह content के इस बारे में है चीक है आप चलिए कुछ important websites देख लेते हैं जहां पर meta keywords use किये गए हैं जैसे यह make my trip make my trip का मैंने यहां पर source code open किया और control F करके मैंने find keywords तो देखेंगे आप meta name यह keywords यहां पर आ गया हैं कि क्या keywords इन्हों में लगाए हुए हैं तो देखेंगे इंडिया travel, travel in India, air tickets, cheap flights, flights, hotels तो यहां पर देखेंगे यह सबसे बड़ी website अगर मैं बात करूं इंडिया में travel booking से related hotel booking से related तो वो make my trip होगी और इन्हों ने भी यहां पर keywords अपने add किये हुए हैं चीके तो आप देख सकते हैं यहां पर keywords काफी added है meta keywords तो एक यह बड़ी website का मैंने आपको example दिया जहां पर इन्होंने meta keywords यूज किये गए हैं तो भले ही लोग ऐसा बोलें कि meta keywords अभी outdated होगे हैं लेकिन इनको यूज करने में कोई हर्ज नह कि कुछ जो core आपके keywords हैं जो important keywords हैं जो हमने find out किये हैं primary keywords कुछ secondary में से आप ले लीजे यह आपको जरूर यूज करने चाहिए meta keywords में तो इस वीडियो में हमने बात की meta keywords की I hope थोड़ा सा आपका vision clear हुआ होगा कि meta keywords क्या होते हैं और meta keywords को क्यों optimize किया जाना चाहिए और कैसे क उतारे web page पर navigate हो जाए इसके लिए हम यूज करते हैं internal linking. तो इस video में हम बात करेंगे internal linking की और sexual linking की इसी एक video में तोnos चले फिर video को शुरू करते हैं. तो आज बात हो रही है internal linking and external linking. तो सबसे पहले किया होता है, कैसे प्लाय करते है? इससे पहले मैं आपको वेबसाइट पर ही किसी ले चलती हूं और आपको दिखाती हूं कि किस तरह से इंटर्नल लिंकिंग दिखती है जएज मैंने यहां पर एक सिंपल सा कीवर टाइब किया है की what is Internet? ठीक है तो पहली जवविबसाइट है थीक है अची वेबसाइट है काफी फेमस वेबसाइट है तो इस वेबसाइट पर जैसे आप स्क्रोल डाउन करेंगे यहां पर इस अंटरन This content नोटिस करेंगे being in the section तो यह जो content है, यह जो words लिके होई, यह clickable है, जैसे ही मैं इस पर click करती हूँ, मैं पहुंच जाती हूँ एक दूसरे web page पर, तो इसी चीज को, और यह जो web page है, यह भी Britannica का ही है, चीक है, तो आप Britannica ने क्या किया, कि इनके इस वाले page पर जहां पर internet के बारे में लिखा हु तो कि जिससे लोगों को पता हो, कि जो भी internet के बारे में search करने आया है, जिससे internet के बारे में जानना है, उसे computer networks की भी जानकरी होनी चाहिए, या फिर हमारी जो audience है, वो internet के बारे में जानते जानते, computer networks की भी उसको ज़रुत पड़ेगी, तो जैसे ही को इस पर click करेगा, और computer network पर पहुँच जाएगा, अब आप देखेंगे, computer network पर भाम आ गए, तो computer network पर, computer network 2 और more computers, अब computer क्या होता है, इस पर आप click करेंगे, तो आप बिटे निका के ही किसी दूसरी web page पर पहुँच जाएगे, और इस web page पर आप देखेंगे, तो देखिए, this is this and computer architecture लिखा और अब वो link कैसे करा रखा है, that is, इन्होंने यहाँ पर यह word के उपर link overlay करके, तो internal linking basically क्या होता है, कि internal linking वो links होते हैं, जो कि आपको एक web page से direct करते हैं, उसी website के किसी दूसरे web page पर, चीक है, और वैसी I think आपको आप idea लगी गया होगा, कि external links क्या होते हैं, तो external links वो links होते हैं, जो कि आपको एक web page से, एक website से direct करते हैं, किसी दूसरी website के web page की तरफ, चीक है, यह जो हमारा page है, यहाँ पर बहुत सारे आप यहाँ पर links देख सकते हैं, जो कि आपको different different web pages पर लेके जाएंगे, लेकिन वो जितने भी web pages हैं, वो basically किसके web pages हैं, इसी same website के, तो यहाँ और बहुत सारे internal links लगे हुआ हैं, अब आपको, I think, तोड़ा सा idea लग गया होगा, कि सबसे famous जो website है, internal linking की, अगर मैं बात करूं, तो उसके लिए है Wikipedia, Wikipedia का कोई भी, आप web page को लीजे, हर line में आपको internal linking दिखेगी, ठीक है, 7th largest country, इस पर आप क्लिक करेंगे, तो आप उस list प पहुँच जाएंगे, तो सबसे जादा internal link जाएं, विकिपीडिया, वो website है, और external links भी आपको idea लग गया होगा, कि यह क्या होते है, अब सवाल आता है, कि आखिर internal linking हम क्यों apply करते है, देखिए, पहला reason, obvious ही बात है, कि हमारी जो audience है, हमारा जो traffic है, वो एक web page पर अगर हमार वेb pages rank करते हैं, ठीक है, example मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर टाइप किया, what is internet, तो what is internet में आप देखेंगे, तो बिटे निका का यह page rank कर रहा है, Wikipedia का यह page rank कर रहा है, geeks for geeks, इसका यह page rank कर रहा है, इस website का यह page rank कर रहा है, तो सारे website की web pages rank जिससे जादा से जादा से जादा audience retention बढ़े मेरी website पर, इसलिए हम internal links यूज कर रहा है, उसके अलावा user experience बेटर करने के साथ-साथ, internal links हमारी website की better crawling और indexing के लिए भी बहुत जादा ज़री हो जाते हैं, क्योंकि जब एक user divert हो सकता है, हमारे एक वेb page से दूसरे वेb page की तर करने चाहिए, मैं आपको कुछ example दे सकती हूँ, जैसे ये एक website का web page है, PHP Training Course in Jodhpur, अब जिससे आप इस text को पढ़ेंगे तो आपको थोड़ से समझ में आएगा कि यहाँ यहाँ links जो है, अटाच हो सकते है, internal linking की जा सकती है, जैसे आप इसका यहाँ पर content पढ़ेंगे, तो साथ आपको अटाच कर सकती है, जैसे अटाच कर सकती है, जैसे हो से चाहिए, कि को अगर कोई इस content से मोटवेट मतलब ऐसा नहीं है कि आपने बस लिंक अटाच करना है तो बस लिंक यहां पर अटाच कर दो www.wsqubetech.com slash wordpress training इस तरह से ताल दो नहीं आपको ऐसा नहीं करना है बलकि आपको वो actual word डूणना है जहां पर आप लिंक अटाच कर सकते हो और काफी natural तरीके से जैसे मैं आपको अभी Wikipedia के example दिखाया तो Wikipedia ने क्यार कर रखा है बहुत ही natural तरीके से वहाँ पर अपने इंटर्नल लिंकिंग रख सकते हैं अब यहां पर सबार आते है कि कितने लिंक्स आप अटाच कर सकते हो तो देखें बहुत सारे लोग कहते हैं कि 500 आपके लिंक्स होने चाहिए एक वेब पेज पर इससे जादा नहीं होने चाहिए लेकिन मैं आपको रिकमेंड करती हूँ देखें नाचुलल तरीके से आपको लिंक्स आटाच करना है ओवर स्टाफिंग नहीं करनी है ओवर लिंकिंग नहीं करनी है अब जिसे विकिपीडिया पर हमने देखा जैसे मैं विकिपीडिया का ही वापिस से एक बार पेज ओपन कर लेती हूँ तो यहां पर इन्होंने जहां जहां पर लिंक्स आटाच कियो है वो सारे वेब पेज इनके पास अवेलिबल है यानि सारे वेब पेज इनके बने हुए है और उन्होंने बहुत कॉंटेंट लिखा और उस कॉंटेंट में जिस भी वर्ड का वेब पेज बना हुआ है वो उन मैं बात करूँ तो नाचुरल तरीके से आपको लिंकिंग करनी है डेट सो बोला जाता है ये एक बेंचमार्क हम फिक्स करते हैं लेकिन आप इससे कम भी आपके हो सकते हैं और आप इससे जाधा भी कर सकते हैं लेकिन आपके पास make sure करना है कि आप वो वेब पेज अवेलेबल है और उसी के साथ साथ में वो नाचुरल तरीके से यूस हो रहा है तो चलिए एक बार इसका एस्टिवल कोड देख लेते हैं कि किस तरह से लिंक को हम अटाच करते हैं क्योंकि थोड़ी से मैं ये तो नहीं कहती है आपको ये कोडिंग आनी चाहिए लेकिन थोड़ा बहु इसको एक बार कॉपी करके आपको बता देती हूं मैं चीक है तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से कोड है ये जो आपको देख रहा है एक्सलेमेशन में देखिए सबसे फ़हले ये ब्रैकेट ब्रैकेट ये ओपन ब्रैकेट है देन ए ए एच आरिएफ इस पेस देना इनक देखिए मैं पंद कर देती हो एक बार जैसे ही ये अरेबियंशी पर जब मैं अपना कर्सर लेकर जाती हूं तो यहाँ पर आप आप देखेंगे तो इधर कुछ ये लिखा हुआ आ रहा है चिक्स लिखा हुआ रहा है तो जब मैं किसी भी यहां पर internal link पर click करही हूँ, तो जो यहां पर पॉप हो रहा है, जो word pop हो रहा है basically यह normally अभी यहां पर पुरा page है, तो page का ही एक open graph यहां पर दिख रहा है लेकिन यहां पर title की जो भी cursor पर लेके जाएगा तो नीचे लिखा आजाएगा Arabiancy, तो इसका title की Arabian Sea और यह हमारा anchor text है जिसकी हम आने वाली वीडियो में बात करेंगे लेकिन अगर मैं आपको बहुत ही simple तरीके से बता हूँ तो यह वाला link आपको जिस text के उपर attach करना है वो text यहाँ पर आएगा ठीक है एक बार मैं confusion दूर करने के लिए एक बार मैं यह हटा देती हूँ जिससे आप बेटर समझ पाएं ओके सो यह आपका यहाँ पर link आ जाएगा है ना और यह किस text पर आएगा Arabian Sea पर अब जैसे example जैसे अगर माल लीजे इस text की जगा मैं simple अपना link यहाँ पर टाइप कर देती हूँ that is wsqpec.com और यह मैं paste कर देती हूँ Wikipedia की site पर और यह मैं paste कर देती हूँ इस particular text पर तो यहाँ पर क्या होगा कि Arabian Sea पर जो भी click करेगा वो पहुँच जाएगा wsqpec.com और यह किसका example होगा एक external linking का example होगा लेकिन अगर यह link आप ही की website का है तो यह internal linking हो गया अब यह क्या होता है यह anchor text होता है तो यह कैसे और भी इसको डिटेल में समझेंगे हम अमारी next videos में चीक है तो यह इस तरह का code होता है I hope थोड़ा साइड लग गया होगा अब आपको क्या गरना है आप simply na different different websites पर जाओ जैसे मैंने आपको पहली वाली website बताई थी that is Britannica उस पर आप चले जाएए नहीं तो आपकी पसंद की कोई भी website हो उस पर जाएए उस पर यह जो इस तरह से blue में लिखा होता है नहीं internal linking के अलाती है इसको आप inspect कीजिए और इसके code को देखे तो थोड़ा सो और आपको याद हो जाएंगे चीज़े यह देखी इसमें भी same लगा हुआ है A-H-R-E-F then हमारा link आगिया जिस पर direct होना है उसके अलावा यह other information यानि जो हमारे HTML की coding होती है वो यहाँ पर आया हुआ है मतब क्या इसकी dimension रहने चाहिए कैसे रहना चाहिए cross link रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए वो यहाँ पर दिया हुआ है ठीक है So mainly code यहाँ पर आप समझ चुके हैं तो इसी तरह से आप थोड़ा से explore कीजिए और हर website पर आपको definitely internal links जरूर मिलेंगे और external linking की और भी हम detail में backlinks के time बात करेंगे जो कि हम off page में पढ़ेंगे So external link basically जादतर हम अपनी website में तो तब ही put करते हैं जब हमें किसी को credit देना होता है या फिर किसी को favor करना होता है किसी website के links attach करना होता है लेकिन mostly हम यही try करते है कि हमारी website के जो links है हमारे web pages के जो links है वो किसी अच्छी website पर pasted हो यानि किसी अच्छी website पर लगे हुए हो जिससे अगर उस website पर अच्छा traffic आता है तो थोड़ा बहुत भी हमारी website पर divert हो चुके तो इस process को हम backlinks कहते हैं तो यह कैसे लगाते हैं क्या करते हैं इसके लिए यह हम off page में बहुत ही detail में सीखने वाले हैं तो आई होप थोड़ा सा आपको idea clear हुआ होगा internal linking के बारे में बाकि जो next video है जहांपर anchor text की बात की है तो उस video से आपके सारे doubts clear हो जाएंगे आपने कभी किसी website पर देखा होगा कि वहाँ पर कुछ ऐसे words लिखे होते हैं जिनको आप click करते हो तो आप किसी दूसरे web page पर चले जाते हो तो basically इसे हम कहते हैं linking लेकिन वो जो word होता है जिस पर वो link attached है जिसको click करके आप किसी दूसरे web page पर चले जाते हो उसे हम कहते हैं anchor text तो anchor text को और भी अच्छे से समझेंगे हम इस एक video में और साथ ही anchor text को कैसे हम optimize कर सकते हैं जिससे हमारी website SEO friendly बने ये सारी बातें करने वाले हम आज की इस एक video में तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं तो जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं anchor text के बारे में तो चलिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि आखिर anchor text होता क्या है तो इसके लिए मैं आपको किसी website पर लिकर चलती हूँ और वही परी directly मैं आपको बता दुए कि anchor text क्या है जैसे last video जो हमारे आई थी जहां पर हमने समझाता है internal linking and external linking के बारे में तो मैंने ये वाली website का एक example लिया था search engine land करके ये website है चीक है इस website का आप जैसे मैंने simply type किया what is SEO तो इसका ये page है यहां पर ये कुछ information पढ़ी है information में जैसे how does SEO work ये आप यहां पर देखते हैं तो आप देखेंगे तो यहां पर कुछ लिखा हुआ है कि search engine such as google, bing अब यहां पर आप देखेंगे तो मैं already बात कर जोगे थी internal linking की कि ये जो google word है ये clickable है चीक है मैं इस पर click करूँगी तो मैं किसी दूसरे page पर चरी जाओंगी जो कि इसी website का है चीक है so ये मेरी internal linking हो गई लेकिन जस word पर ये link attached है यानि ये जो google लिखा हुआ है इस word पर ये एक link attached है यानि मैं कैसे लिखते हैं एक hyperlink attached है जो कि मुझे एक नए web page पर लिखकर जा रहा है लेकिन वो जो text है जिस पर ये link attached है जिसे आपर google ये लिखा हुआ है बिंग ये लिखा हुआ है उसके लावा user experience ये जो text है जिसके ओपर link attached है इसी text को मैं कहते हूँ anchor text anchor basically anchor की बात करें तो वो चीज जो हमें कहीं लेकर जा रही है कहीं हमें direct कर रही है तो वैसे ही ये जो words है google, bank, user experience यहां पर आप देखेंगे तो paid search ads ये जो words है ये मुझे किसी दूसरे link पर लेकर जा रहे हैं वेb page पर लेकर जा रहे हैं तो ये जो text है ये जो यहां पर लिखा हुआ ये जो words है ये है मेरे anchor text तो anchor text basically क्या होता है ये कुछ ऐसे text होते हैं जो कि clickable है क्योंकि इनके पीछे hyperlink लगा हुआ है इनसे एक link attached है और इसी लिए इन्हें anchor text बोला जाता है तो anchor text तो आप समझ गए अब इसके पीछे जो code यूज हुआ है जो HTML इसके पीछे क्या काम करता है उसे देख लेते हैं तो इसको देखने का simple सा तरीका आप इस पर जाएए इस particular वेस्तो हमें पूरा source code देख सकते हूँ उसमें से देख सकते हूँ कि कहा लगा हुआ anchor text लेकि simply जो यह anchor tag है इस पर आप जाएए right click कीजिए यहाँ पर inspect आ रहा है inspect पर click कीजिए तो यहाँ पर इसका जो यह coding इसके पीछे हुई हुई है वो यहाँ पर आजाएगी चीक है इसको थोड़ा से simplified कर देते हैं मैं आपके लिए एक example यहाँ पर निकाला हुआ है चीक है simply यह code ह होता है जब भी हमें कोई anchor text लगाना है चीक है यह already मैं last video मैं बता चुकी हूँ कि जब भी हम कोई link attach करेंगे तो यह देखिए यह मेरा वो link आ गया जिस पर मुझे direct करना है यानि यह मेरा hyperlink है और यह कौन से word पर होना चाहिए वो हमारा इस तरह से आजाएगा चीक है सबसे पहले आपको यह sign लगाना है then a space देखे href is equals to exclamation का mark then उसके बाद में आपका link आ जाएगा जिस पर आपको direct करना है जैसे इस case में इस website की case में बात करूं तो यहाँ पर यह वाली website that is searchengland.com slash library google यह यहाँ पर लगा हुआ है link और उसके बाद में हम इसको कर देंगे close and फिर हम लिखेंगे google यानि जिस text पर यह link लगना है यानि जो anchor text है वो हम हमारे link के बाद यह लिखेंगे तो अगर यह code मैं कहीं भी अपनी website के किसी content में लगाती हूँ तो क्या होगा कि जहां भी यह python course लिखा हुआ है उस python course वो एक clickable हो जाएगा वो ऐसे blue का लगा तुरसर dark हो जा जाएगा और वो मेरा क्या हो जाएगा clickable हो जाएगा जब भी कोई इस word को यानि python course को क्लिक करेगा तो वो इस link पर यह WS kubetech python training certificate को जोदपूर इस link पर पहुंच जाएगा direct हो जाएगा तो basically anchor text किया होता है anchor text एक text है जो कि clickable होता है और जिसके पीछे एक hyperlink लगा हुआ य SEO के point of view से हमें क्या चीज़ें ध्यान रखनी है तो सबसे पहली चीज जो भी आपका text है और वो जिस भी link पर direct हो रहा है उनके बीच में relevancy होनी चाहिए चीक है जैसे अगर मैं बोल रही हूँ click here and win $1,000 for example यह लिखा हुआ है और जैसी आप उस पर click करेंगे वो आपको WS kub tech के किसी web page पर ले जाएगा तो यह बिल्कुल irrelevancy है इस तरह की चीज़ें यह spamming में काउंट होती है और यह color techniques है जो आपको बिल्कुर यूज नी करनी है anchor text जो आपका हो और उसके पीछे जो source है यानि उसके पीछे जो link लगा हुआ है दोनों के बीच में लिंक लगा सकती हूं obviously it is allowed यह हम लगा सकते हैं लेकिन क्या WS kub tech digital marketing के batch या उसके code से related relevant है नहीं तो यह गलत practice होगी जैसे WS kub tech मैंने यह लिखा है तो यहां पर मैं home page का यहां पर link लगा सकती हूं यह चीज मैं कर सकती हूं उसके अलावा आप तोड़ा सो content पढ़ेंगे तो content पढ़ने के according जहां जहां आपको लगता है ना कि इस particular text पर यह link हम attach कर सकते हैं जो कि हमारा web page है या फिर को external web page है तो वो आपको add करना चाहिए तो relevancy बहुत जादा important है उसी के अलावा एक ऐसा नहीं कि आप हर word पर कोई ना कोई link attach कर रहे हैं पूरा ही आपका text blue दिख रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए मैं आपको suggest करूंगी कि एक अग paragraph है आपका या फिर मैं कहूं तीन-चार अगर lines हैं आपके content की तो तीन-चार मैं और या तीन ही आपके anchor text होने चाहिए और वो भी relevant ऐसा नहीं होना चाहिए कि जबरदस्ति हम कोई भी anchor text वहाँ पर add कर दें बलकि relevant text पर relevant link add होना चाहिए उसी के साथ बहुती naturally आपका anchor text और link attached होने चाहिए ऐसा नहीं है कि click here, click here, इस तरह के words हम नहीं use करने चाहिए बिल्क content आपकी website और जिस source पर आप भेजना चाहते हैं अपनी audience को वो सारी चीजें relevant होनी चाहिए बिल्कुल irrelevancy बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए उसी के साथ साथ एक बहुत important चीज कि जब भी आप backlinks create करेंगे back links क्या होते हैं कैसे बनाते हों सारी बाते हम करेंगे off page में लेकिन अगर आप जिनको भी थोड़ा बहुत आइडिया है तो back links अगर आप कहीं भी create करते हैं या फिर किसी दूसरी website पर आपके किसी web page का link वहाँ पर added है तो भी आप try कीजिए कि वो एक proper anchor text के साथ हो ऐसा नहीं है कि अगर मैं लीजे WS Cube Tech का link मैंने किसी दूसरी website पर मुझे add कर नहीं होना है या फिर करवाना है तो ऐसा नहीं कि सिर्व ओस नोमली www.ws cube tech वहाँ पर लिख के और छोड़ दे नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए वह proper एक anchor text के साथ होना चाहिए कि if you want to join IT courses then here is a good option for you इस तरह का कुछ वहाँ पर relevant content के साथ मेरा link attach होना चाहिए तो वह एक quality backlink में count होगा तो anchor text बहुत ही ज्यादा important है क्योंकि यह हमारी internal linking external linking को और भी effective बनाते हैं क्योंकि यह हमारा जो source है यानि जिस page पर हम अपनी audience को भीड़ना चाहते हैं उससे linked होते हैं तो यह चीज़ें आपको कुछ ध्यान रखती है कि आपकी website यह आपकी client की जो भी website हो उस पर anchor text चले हुए हो और वो relevant हो उसके source से anchor text का एक और अच्छा example मैंने यहाँ पर लिया है यह काफी अच्छा food bloggers है blogger है ठीक है इनका यह एक webpage है तो इसमें आप देखेंगे तो यह breakfast recipes related है लेकिन इस webpage पर और भी बहुत सारे links attached है ठीक है ads को छोड़ देते हैं हम एक बार so देखिए जैसे यह यहाँ पर यह एक dish है जिसकी recipe है तो यह यहाँ पर यह clickable है यानि अगर मैं इस पर click करूँगी न तो मैं एक नए webpage पर पहुंच जाऊंगी तो मैं वापस आ जाती हूँ तो इसको भी एक बार inspect करके देखते हैं तो आप देखेंगे तो यह देखिए य जो भी यहाँ पर text लिखा हुआ है वो ही यहाँ पर as it is है और इस पर मैं click करूँगी तो मैं यहाँ पर जो link दिया हुआ है उस पर मैं चली जाऊंगी तो यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है काफी important anchor text role play करते हैं क्योंकि सबसे बड़ी बात आपका navigation बेटर करते हैं आपक आपको probably हर एक line में आपको anchor text देखने को बिलेंगे linking देखने को मिलेगी और उस website का नाम है Wikipedia चीक है Wikipedia पर चलते हैं एक बार तो आप अभी यह भी जाकर देख सकते हैं तो जिसे मैंने कोई भी topic टाइप किया तो आप जानते ही है कि Wikipedia टॉप पर rank करती है तो अगर आपका ही आपको एक relevant link पर लेकर जाए यह आपको make sure करना है अब आप यहां पर देखेंगे यहां पर जितना भी इस text पर जिसे मैं normally India टाइप किया इसके बारे में information लेने के लिए तो आप देखेंगे हर एक line में कम से कम 2 या 3 आपको anchor text मिलेंगे यानि जो आपको दूसरे web page पर लेक जाएगा इसका भी आप एक बार inspect कर सकते हैं इसको inspect में करोंगी तो source code में देखेंगे तो same यहां पर यह code लिखा हुआ है देख सकते हैं आप AHREF wiki democracy और titles कर यह है और इस पर जो anchor text लगा हुआ है वो democracy और आप देख सकते हैं anchor text democracy इस पर क्लिक करोंगी तो मैं एक नए web page पर direct कर रहे हो किसी hyperlink के साथ add कर रहे हो तो वो जो web page है वो anchor text से related होना चाहिए और सबसे importantly वो exist करना चाहिए आपकी website पर तो इस वीडियो में हमने बात की anchor text के बारे में तो I hope इस वीडियो में आपको clear हुआ होगा कि anchor text क्या है कैसे इसको optimize करते हैं अगर वीडियो अच्छ अगर आप चाहते हैं अपनी website को अपने search engine के top pages पर rank करवाना तो उसके लिए मैं बहुत बार बोल चुकी हूँ कि जो आज के ताइम में यानि 2022 की मैं बात करूं तो सबसे amazing चीज आप कर सकते हो ना मतब लैक सबसे जो main priority पर आपको जो काम रखना चाहिए वो है आपका content अगर आपका content best होगा तो आपको definitely एक upper hand मिलेगा और काफी important चीज होती है जब भी हम ऐसी हो करते हैं किसी website का तो इसके content को optimize करना तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं content optimization की और content optimization में भी मैं बात करने वाली हूँ keyword density की तो keyword density क्या होता है कैसे हम इसके optimize करेंगे और कैसे इसको limit में रखेंगे यह सारी बातें करने वाले हम आज की इस एक video में तो चलिए फिर video के शुरू करते हैं so आज बात हो रही है keyword density की keyword density होता क्या है पहले तो ये बात कर लेते हैं keyword density यानि keywords की density नाम से ही पता चल रहा है कि basically हमारे पूरे content में कितने percentage keywords हैं यानि पूरी website पर कितने percent हमारे कोई particular keyword use हुआ है इसे हम कहते है keyword density चीक है अब density check कैसे करते हैं कि किसी web page पर जो हमारे content पढ़ा है उसमें हमारा कोई particular keyword कितने percentage है जैसे example में एक बार दे देती हूँ कि अगर मान लिजे 100 words में आपने अपना content लिखा हुआ है उसमें से 20 बार आपका जो keyword है वो repeat हुआ है तो automatically आपकी जो keyword density हो गई उस particular keyword के लिए वो हो गई 20 परसंट ठीक है 100 का 20 किनना होदा 20 परसंट होता है तो यह keyword density के तो इसको check कैसे करेंगे यह चलिए देख लेते हैं पहले तो इसके लिए मैं जो tool यूज करने वाली हूँ वो है small SEO tools ठीक है इस website की पहले भी हम इसके help ले चुके हैं और आने वाली videos में भी help लेंगे ठीक है यहाँ पर मैं सर्च करने वाली हूँ simply keyword density checker ठीक है simply आप Google पर भी टाइप करेंगे keyword density checker और वहाँ पर आप small SEO tools यह डाल देंगे तो भी आपको यह यहाँ पर यह वाली window ओपन हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इस page का नाम है keyword density checker तो यहाँ पर हम keyword की density check कर सकते हैं आप किसी और टूल का भी use ले सकते हैं लेकिन यह काफी अच्छा टूल है तो हम इसको use करते हैं तो यहाँ पर आप दो तरीके है keyword density check करने के लिए अगर आपने अभी तक website live नहीं आपका आप उसको directly यहाँ पर put कर सकते हो और उसकी density आपके सामने calculate हो के आजाएगी तो चलिए example ले लेते हैं जैसे यह एक example ले रही हूँ मैं इस website का चीक है तो यहाँ पर बताया गया public administration के बारे में कि यह क्या होता है तो मैं इसका URL है यहाँ पर copy कर लेती हूँ जाती keyword density checker पर और यहाँ पर हम URL जो है copy कर देंगे चीक है यहाँ पर as it is आपने copy कर देना है और उसके बाद मैं check density यानि हम density को check करेंगे चीक है check density जैसी click करेंगे तो देखिए बहुत ही जल्दी इसके results आ जाएंगे तो यह देखिए यहाँ पर okay so यहाँ पर यह कुछ top keywords बता रहा है कि इस particular website पर इस particular web page पर क्या हमारे keywords यूज किये गए है और scroll down करेंगे तो यहाँ पर यह percentage भी बता रहा है देखिए one word अगर keyword है तो administration public तो यह देखिए जैसे administration है तो इस पूरे content पर यह 27 times यूज हुआ है और यह इसकी जो density मैंने बता ह देंसिटी के percentage होता है तो 11 approximately 11.64% जो है यह इसकी keyword density है इस keyword की administration की ठीक है अगर यही यहाँ पर word आ रहे है public की 10.34% है अगर मैं 2 keywords की बात करती हूँ तो देखिए public administration पर 8.19% यहाँ पर यूज हुआ है meaning definition की बात करूँ तो 1.72 उसके अलाब अगर मैं 3 words के keywords देखती हूँ तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि क्या यह keyword इन्होंने अपने title में use किया है तो देखिए हाँ यह keyword use हुआ है view use नहीं हुआ है description में में से कोई भी keyword यूज नहीं हुआ है तो आप इस तरह से यह forward keyword और three word keyword two word keyword आप इस तरह से यहाँ पर check कर सकते हैं ठीक है so यह हमने एक चे आ रहा है कि keyword जो है यह देखिए WSQ Tech 14 times use किया गया है उसके अलावा अगर मैं यहाँ पर keyword density की बात करूं तो keyword one word keyword work है that is 9.87 percentage इसकी यहाँ पर keyword density है लेकिन mainly two keywords हम देखते है तो WSQ Tech 6.01 percentage इसकी density है 14 times यह use हुआ है ठीक है so यहाँ पर हम keyword density यहाँ पर check कर लिए ठीक है और I hope आपको आइडिया भी लग गया होगा कि keyword density होती क्या है अब सवाल आता है कि keyword density कितनी होनी चाहिए और अगर उस percentage से जादा होगा तो क्या होगा उससे कम होगा तो क्या होगा और उसको हम optimize कैसे करें ठीक है अगर मैं इसी टूल की बात करूं like small SEO tools की बात करूं तो यहाँ पर इसा कुछ fix नहीं है और same चीज मैं भी आपको recommend करूंगी ऐसा कुछ भी fix नहीं है कि इतनी percent आपकी density होनी चाहिए बहुत सारे लोग ही recommend करते है two to three percent होनी चाहिए five percent के अंदर ही होनी चाहिए लेकिन देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा कोई standard rule नहीं है तो आप सवाल आता चुकियों कि जब भी आप keywords यूज करते हैं अपनी website पर अपने webpage पर तो आप ध्यान डगें कि जहां भी आपका keyword आ रहा है ना वह आप उसको over stuff ना करके natural तरीके से अपने content में use कीजिए चीक है जैसे अगर मैं number की बात करूं पिर भी आप मुझ से एक्पे करेंगे कि नहीं से आपके content में keywords यूज किये गए हैं अभी इसी वीडियो में आपको कुछ तरीके भी बताऊंगी वह आप कैसे कर सकते हो देखिए जब भी audience आपके website पर आएगी अब जैसे मैं इस website पर गई चीके अब ये website किस बारे में इस web page किस बारे में keyword density की बारे में अगर इस web page को ख सब्सक्राइब करती हूं तो यहां पर भी जैसे बार बार हर दूसरी लाइन में आपको डबलो स्क्राइब तरीका हो जाएगा तो बस यही चीज आपको फॉलो नहीं करनी है ऐसा कोई भी फिक्स अमाउंट नहीं आपको डिसाइड करना है कि इतने हमें keywords अतने बस नाचरल जाओंगी कि जिससे आप अपने keyword density को optimize कर सकते हैं यह अपने content writer को recommend करेंगे और अगर आप खुद की website बना रहे हो चाहे wordpress यूज करके चाहे develop कर रहे हो website को उसके लिए content दिख रहे हो तो आपको यह चीज ने थ्यान रखनी है एक example लेंगे उसी से समझेंगे अब देखिए जैसे यहाँ पर एक keyword मैंने use किया है that is old cars in India चीक है old cars in India इसकी already जो keyword research का project आया था उसमें मैंने आपको यह बताया था old cars in India चीक है so अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यह मेरा एक keyword है मैं चाहती हूँ कि मेरी जो web page है मेरी जो website है वो इस keyword पर rank करे चीकी जी तो old cars in India अब मैं अपनी website पर चाहती हूँ कि वो इस keyword पर rank करे तो definitely मुझे यह keywords यूज करने पड़ेंगे मैं इनको अपनी headings में use करूंगी मैं title में use करूंगी मैं keywords में use करूंगी उसके अलावा मैं अपने URL में use करूंगी लेकिन still मैं ध्यान रखूंगी कि वो natural तरीके से आए अब कर सकते हैं देखिए यह तरीका keyword मेरा वही रहा है मैंने कुछ भी change नहीं किया old cars in India लेकिन old के हमने क्या घर दिये कुछ synonyms निकाल दिये old के क्या synonyms हो सकते है old cars के क्या synonyms हो सकते है used cars second hand cars चीक है so old cars बार-बार मैं old cars ना लिखके मैं used cars second hand cars इसके भी synonyms यानि इसके LSI keywords य निकाल सकती हूं मैं जैसे मैं vehicle लिख सकती हूं four wheeler लिख सकती हूं so यह दो synonyms में use कर सकती हूं और अब आप combination बनाएंगे तो सिर्फ मुझे old cars in India use नहीं करना है मैं use कर सकती हूं used cars in India used vehicles in India used four wheelers in India old vehicle in India चीक है second hand cars in India तो इस तरह से combinations बनाएए जहां पर आप LSI keywords का use कीजिए LSI keywords हमने समझे थे तो LSI keywords का main role ही यही होता है कि आप overstuffing जो keyword की करते हो उसको रोकने के लिए हम LSI keyword का use ले सकते हैं तो यहां पर यह एक example था वैसे ही अगर मैं बात करूं अगर आपका कोई coaching से related आपका कोई website है तो coaching के आप अलगला नाम दे सकते हो like tutoring, classes, courses इस तरह के आप दे सकते हो तो यही जो भी आपका नीश हो जो भी आपका business हो उसके आप सोचिए कि क्या LSI keywords बन सकते हैं और उनको हम use करेंगे हमारे content में जिससे कि हमारे जादा से जादा keywords भी keyword rich भी हम content बना पाएंगे और keyword density भी हमारी नहीं बढ़ेगी यानि overstuffing भी नहीं लगेगी तो य यह एक idea है जो कि आपको definitely use करना चाहिए इसके अलावा जो चीज मा आपको recommend करूंगी कि अपनी keyword density को optimize करने के लिए वो रहेगी कि आप long tail keywords को target कीजिए बहुत सारे लोगी गलती करते हैं वैसे हम already keyword research की बात कर चुके हैं अच्छे से समझ चुके हैं तो long tail keywords को जब आप target करे तो आप keyword density increase करने से बच जाएंगे और over stuffing नहीं होगी उसका reason यह है कि जब भी हम एक long tail keyword लेते हैं तो काफी सारे हमारे पास scope आजाता है कि हम उनके LSI keywords निकाल सकते हैं उनके जादा से जादा combinations हम बना सकते हैं और इसी वज़े से आप अपनी keyword density को control कर पाएंगे और इसी के स साथ एक जो मैं आपको चीज recommend करना चाहूंगी और वो मैं already बात कर चुकी हो video में और उसे हम कहेंगे keyword proximity keyword proximity क्या होता है keyword proximity already हम समझ चुके हैं कि हमारे जो keyword है जैसा हमने एक long tail keyword लिया तो उनके बीच में gap आप create कर दो तो gap create करने से क्या होगा कि वो keywords तो आपके include हो ही जाएं काफी natural तरीके से आप अपना content लिख पाएंगे एक example देख लेते हैं जैसे अब ये एक keyword है अगर मैं बार-बार old cards in India old cards in India अगर मैं use करूँगी तो काफी जाए ये obvious ही बात है keyword stuffing लगेगी और keyword stuffing होगी भी कि user का भी experience खराब होगा और जो हमारा search engine है उसके लिए भी spamming count होगी तो मैं क्या कर सकती हूँ इनके बीच में जो words है old cards in India ये जो in words के बीच में gap create कर सकती हूँ जिससे कि हमारा जो keywords है वो काफी natural तरीके से put हो जाए content में example देख लेते हैं देखिए अब हमारा keyword क्या था old cards in India तो मैंने इनके बीच में क्या कर दिया gap दे दिया यानि कुछ और words फिल कर दिये जैसे buy old but best cars at best prices in India ठीके देखिए buy old but best cars तो ये old रहा ये रहा cars इनके बीच में देखिए मैंने दो words यहाँ पर add कर दिये उसके अलावा at best prices मैंने डाल दिया in India और cars के बीच में तो देखिए मैंने इसको इस तरह से मैं इसको sentence में put करूँगी यानि मैं old cars in India को directly put ना करके मैं इसको एक अच्छे से sentence में put करूँगी जिससे की keyword proximity वाला मेरा principle लग जाएगा और मेरी keyword density नहीं increase होगी इसी के साथी मैं आपको recommend करूँगी कि बस best quality content लिखना है और इसी तरह से मैनत करते रहनी है क्योंकि जितना अच्छा आपका content होगा search engine भी उसे ranking देगा as well as user experience भी सुधरेगा और content अच्छा होगा तो user को आप खुश करीद होगे और user यानि हमारी audience ही आज के टाइम में main key है ranking लेने के लिए चीक है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है content optimization के एक बहुत ही important factor की और उस factor का नाम है plagiarism plagiarism क्या होता है हम समझेंगे इस वीडियो में plagiarism को कैसे optimize करेंगे जरूरी क्यों है यह SEO के लिए यह सारी चीज़े हम देखने वाले हैं और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हो कि कैसे आप किसी website के content का plagiarism चेक करके उसे correct कर सकते हो तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं तो जैसा मैं ने बताया आज हम बात करने बारे हैं plagiarism के बारे में तो उस content को आपने किया और आप क्लेम कर रहे हो कि यह हमारा content है लेकिन यही चीज़ अगर मैं बात करो तो अलमस्स सेम मिनिंग हो जाता है आपको एक spam माना जाता है SEO में और अगर आप एक limit से जादा प्लेजर्स करते हैं अपनी website में तो आपकी website blacklist भी हो सकती है यानि सब पर शो ही नहीं होगी तो यह कुछ चीज़े हैं जो आपको ध्यान रखनी है तो आई हो प्लेजर्स का मतलब समझ में आ गया होगा इसे कई लोग duplicate content भी बोलता है लेकिन duplicate content थोड़ा different होता है duplicate content मान लीजे आपने किसी web page पर content पढ़ाया कोई दूसरा आपने उसका content copy किया लेकिन आपने उसको credit दे दिया या फिर वो person जिसका आपने content copy किया है वो आपको authority दे रहा है कि हाँ आप इस content को use कर सकते हो तो भी आप duplicate content use कर सकते हो लेकिन वो plagiarism में नहीं आएगा तो duplicate content भी किसी दूसरे का content copy करना ही होता है लेकिन plagiarism का मतलब होता है कि किसी unauthorized content को आपने copy करके अपने web pages में डाला और अब आप claim कर रहे हैं कि वो आपका content है So I hope कि duplicate content और plagiarism के बीच का difference आपको clear हो गया होगा आप चलिए देखते हैं कि किस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि हमारी website पर जो भी content है वो plagiarized है या नहीं है तो plagiarism check करने के लिए जो tool मैं use कर रही हूँ उसका नाम है small SEO tools ठीक है already मैं इसका use ले चुकी हूँ आप normally plagiarism checker भी अगर आप type करेंगे तो आपको top पर यही website दिखेगी या फिर आप directly जाकर small SEO tools website पर जा सकते हैं और यहाँ पर आपको plagiarism checker मिल जाएगा चीक है So यह कुछ इस तरह कि यहाँ पर window खुलेगी ठीक है plagiarism checker में अब यहाँ पर देखेगे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपके बास कुछ ऑप्शन है अगर आपने अभी content लिखा है अपलोड नहीं किया है website पर तो आप डिरेक्ली अपर अपना content पुट करके चेक कर सकते हैं या फिर आप अपनी डिरेक्ली जो आपकी website है आपकी website का URL किसी web page का URL वो आप यहाँ पर कॉपी करके चेक कर सकते हैं कि आपकी website पर कितना plagiarized content है उसके अलावा यह भी आपर एक section है that is exclude a specific URL अब यहाँ पर क्या है कि माल लीजे WSQTEC की दो websites हैं ठीक है for example WSQTEC.com and WSQTEC 2.0.com ठीक है एक्जामपल ले रही हूं मैं सिर्फे तो WSQTEC 2.0 पर जो content है वो मिलता जुलता है WSQTEC.com से तो हमने duplicate content बनाया है लेकिन वो प्लेजराइज नहीं है क्यों कि दोनों ही website पर जो content है वो same party को बिलॉंग करता है तो जब आप से मतलब खुद का ही लिखा content copy कर रहे तो प्लेजराइज नहीं कहलाएगा तो इसलिए मैं यहां पर जैसे कि मान लीज़े अगर मैं WSQTEC.com यह डालती हूं तो exclude मतलब कि कैसे होगा कि बेसिकली यह सर्च करेगा और देखेगा यह और कौन-कौन सी authorized websites पपढ़ा है तो उसमें मैं कहरी हूं कि आप WSQTEC 2.0 को इंक्लूड मत करना क्योंकि वह हमारी खुद की website है या फिर कोई भी ऐसी website जिसको आप लगते हो कि नहीं मुझे authority है कि मैं इसका content यूज कर सकता हूं तो आप definitely वह URL यहां पर डाल सकते है तो चलिए अभी मैं कोई भी website का एक URL ले ले लेती हूं और उसे हम चेक करते हैं जै इस पर हम click करेंगे और थोड़ा सा wait करेंगे और यह हमें बता देगा कि हमारा content कितना original है या फिर कितना plagiarized है तो यह आप देखेंगे कि यहां पर यह checking शुरू हो चुकी है और यहां पर हमें यह पता चल रहा है कि कितना यहां पर plagiarism है और कितना unique content है तो इसे process होने देख 8% unique है तो आप देख सकते हैं कि और यह यहां पर यह भी आपको बता रहा है कि कौन सी इसकी line plagiarized है और इसको compare भी आप कर सकते हैं कि कहां से मतब कहां से इसको copy किया गया तो इस सारी चीज़ देखी एक एक line इसकी यहां पर copied हुई है इसके अलावा भी अगर आपको लगता करते हैं वैसे तो कहीं लोग इसको 10% बोलते हैं कई 5% बोलते हैं लेकिन चाम करते हैं आप जो top ranking websites ना उनको देखते हैं दीन keywords है और देखते हैं कि जो top ranking websites आ रहे हैं उनमें कितना pledgers ए एक बार यह चेक करते हैं एक दो keywords पर मैं कर रही हूँ आप बाकी खुद चेक करेंग और आप मुझे कॉमें बताएंगे कि जो टॉप रंकिंग वेबसाइट थी उनका ओन एंवरेज कितना प्लेजरिस्म रहा है एक काम करते हैं दो कीवर्ड पर मेले ले लेती हूं पहला कीवर्ड यह देखिए मैंने आप पर सिंप्ली टाइप किया हाउस क्लिनिंग सर्विस इ पर देखें के लिए वेड़ेगा क्योंकि अवरेड़ी इतना प्राफिक आता है अरबं काम करते हूं जिसको फ्र्ट एप जो भी रांग कर रहा है उनको मेले लेती हूं जैसे यह वाला मैं उपन करती हूं तो मैं इसको कॉपी करके और प्लेजर चेकर पर चले जाती हूं यह मैंने यहां पर इसको कॉपी किया और देखिए इसका चेक करते हैं प्लेजन की कितना है इस पर तो आप देखेंगे कि इस वेब पेज का जो यहां पर रांग कर रहा है क्लीनिंग सर्विस इंड डेली पर इस पर जो कॉंटेंट है वो हंड्रे प्रशन युनीक है एक काम क कर लेते हैं यह देखिए इस वेब साइट पर भी 100% युनीक कॉंटेंट है अब देखिए यह जो मैंने यहां पर टॉपिक लिया नहीं यह थोड़ा कर लेती हूं और इस पेज को मैं कॉपी करके और प्लेजरिंट चेकर मैं चेक करती हूं किस पर कितना कॉपीड कॉंटेंट है और यह इसको काप्चर को हमने किया देखिए ब्लॉगिंग वेब साइट यानि यह जो पेज है इस बहुत सारा टेक्स लिखा हुआ है बहुत सारा और इस टेक्स्ट यह जो है यह हंडर परशन यूनीक है यानि 0% प्लेजरिंट है चीक है एक काम करते है हो सकता है को इस तो चीक है यह प्रेंग को यह जाए रहा है यह पार इस अगड़KY यह ना बर्लेण है यह रहा हो गई यह यह जो अगर पर यहपेढ़ यह रहा है और इसका 100% उनीक कॉंटन्ट तो देखें दो ताइप के वेड़ एक थो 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 फोड़व सर्वेस रिए और एक मैने थोड़ मतलब जिनकी ब्रैंड की वज़े से वो रांक नहीं कर रहे हैं बलकि नॉर्मली जनरली रांक कर रहे हैं कि वेबसाइट पर कॉंटेंट अच्छा है तो वहां पर मैंने चेकिया तो 100% इनका यूनीक कॉंटेंट है बिल्कोल एक दम प्लेजरिस्म फ्री तो अब यहां पर सव यूनीक कॉंटेंट रख पाएंगे तो यह यहां पर आपको ध्यान रखना है कि आपकी रांकिंग में बहुत इंपॉर्टन रोल प्ले करता है क्योंकि मैं आपको पहली पता चुकी हूँ थे कि अच्छा कॉंटेंट होगा तो वेबसाइट रांक करेगी चीक है क्यों क्यो तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि 100% यूनीक कॉंटेंट रखने का ही ट्राय कीजिए अभी हम कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए कुछ टिप्स हैं देखिए सबसे पैला तरीका कि अगर आपकी एक फ्रेश वेबसाइट है यानि जिस पर अभी कॉंटेंट नहीं ल तो आप सबसे पहले ट्राय कीजिए अपने क्लाइन को समझाने के लिए कि प्लेजरिजरिज्म को कंट्रोल करना बहुत ही सादा इंपॉर्टेंट है और यह हमारी रांकिंग पर फर्क डालेगा तो यह चीज आप करने का ट्राय कर सकते हैं अपने क्लाइन को और उसके साथ जो वर्ड है उसकी जगा पर बार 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 अगर आप कोचिंग वर्ड यूज करेंगे चांसे हो सकते हैं कि वो अनिंटेंशनल यह आपका प्लेजरिजरिज्म आ जाए लेकिन अगर आप कोचिंग को ही बार बार हर लाइन में जहां भी कोचिंग वर्ड यूज होना है वह लेकिन उस पर भी प्लेजरिस्म आ जाता है क्योंकि भली हमारे माइंड के अकॉर्डिंग वो यूनीक है लेकिन अल्रेडी कोई ऐसा कॉंटेंट सोच चुका है और अपनी वेबसाइट पर पुट कर चुका है तो अनिंटेंशनल प्लेजरिस्म को रोकने के लिए आप जादे यानि आर्टिकल कहीं से उठाया कुछ भी टेक्स उठाया उसको घुमाया थोड़ा सा पैराफ्रेज किया और उसे अपने वेब पेज पर कॉपी कर दिया तो आर्टिकल स्पिनिंग बिलकुल भी नहीं आपको करनी है आप ट्राय कीजिए यूनीक कॉंटें लिगने का और अगर आप कहीं से कॉपी कर भी रहें क्योंकि कई बार ऐसा होगा किस सेम कॉंटें क्योंकि साइन्स अब साइन्स को आप क्या बो सकतो है साइन्स के अगर मानली जे सौ वेब साइट ने अल्री डेफिनेशन लिख चुकी है तो यह चीज की प्रोबैबिलिटी बहुत जाद आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है थोड़ा थोड़ा कॉंटेंट आप कहीं से लेकर उनसे इंस्पायड होके कुछ अपना यूनी कॉंटेंट लिख सकते हो लिकिन ऐसा नहीं करना कि अर्टिकल उठाया और इसको को कॉपी कर दिया यह बिल्कुल स्पामिंग में काउंट ह और इसे आपकी रैंकिंग 100% एफेक्ट होती है तो यह कुछ चीज आप ट्राय कीजिए मैं आपको वीडियो में बताया कि किस तरह से आप चेक कर सकते है और क्यों इतना साथ इंपॉर्टेंट है और जो मैं आपको टास्क दिया है कि कुछ वेबसाइट उठाइए कुछ अ यहां पर टाइप कीजिए देखिए कि टॉप पर कौन सी वेबसाइट आ रही है और उनका प्लेजरिस्म कितना आ रहा है चीके तो यह चीज आ मुझे कॉमें बताईएगा कि आपने जो टॉप की वेबसाइट जिनकी रैंकिंग अची थी उन पर अन एवरेज कितना और उप्तिमाइजेशन में ग्रामर की क्या ग्रामर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जब भी हम किसी वेबसाइट की बात करते हैं या फिर नहीं यह सारी बात करने वाले हम आज की इस एक विजिएयो में तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करता है है सो आज हम ग्राम कि आफने जोभी कॉंटेन लिखा था यापके वेज पर चाहे मैं ब्लोगिंग की बात करूं या मैं नामल बिजनेस वेप साइट की बात करूं या मैं e-commerce website की बात करूँ वैसे e-commerce में business में ज़ादा text तो इतना use होगा नहीं लेकिन still जो भी आपने content लिखा है और especially मैं बात कर रही हूँ blogging की तो क्या उसके लिए grammar भी एक role important play करेगी यानि क्या हम grammar अगर किसी की खराब है किसी content की grammar grammatical mistakes है spelling mistakes है तो क्या हमारी ranking पर effect करेगा देखिए इसका मैं जबाल सिफ इतना सा दूँगी कि जब भी आप google पर कुछ भी word लिखते हैं तो automatically जो आपका search engine है वो उसको सही कर देता है कि आपने ये गलत लिखा है सही ये होगा चीक है या फिर मैं normally बात करूँ तो normally जब भी हम laptop पर काम करते हैं कुछ भी हमने for example MS Word खोला हुआ है PPD खोला हुआ है वहाँ पर आपने कुछ भी आप type करते हो वो automatically detect कर लेता है कि ये आपकी spelling mistake है या फिर ये यहाँ पर mistake आपने की है तो जब हमारा system या फिर मैं को हमारा search engine ये चीज़ डिटेक्ट कर लेता है तो उसके लिए web page पर grammatical mistakes है या नहीं ये जानना बहुत आसान होगा और देखिए नाम से ही बता चल रहा है grammatical mistake यानि आपके content में कुछ mistake है कुछ गलती है तो आप common sense से मुझे बताईए जब AI यानि artificial intelligence इतना advance हो रहा है क्या हमारी search engine की ranking algorithm इस चीज़ से affected नहीं होंगी देखिए बिल्कुल होंगी बहुत सारे लोग इसके बारे में बात नहीं करते लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि आपके content की spelling कितनी ठीक है आपके spelling की grammar कितनी ठीक है ये बहुत ज़ादा तो नहीं लेकिन कुछ percentage ज़रूर effect करती है आपके website की ranking को इसलिए हम make sure करेंगे कि हमारी website पर जो content है हमारी website proper grammar के साथ हो और proper spellings के साथ हो कोई भी ये सारी mistakes ना हो तो चलिए अब देख लेते हैं कि कि किसी भी website पर grammar चीक है या नहीं है इसको हम check कैसे करेंगे तो इसके लिए मैं चो tool यूज कर रही हूँ उसका नाम है online spell checker online spell check इसका नाम है इस tool का आप normally अगर grammar check भी type करेंगे URL का तो भी आपको ये मिल जाएगा तो देखे ये वाले tool है हमारा online-spellcheck.com तो यहां पर आपको काफी सारे options बनेंगे कि किस तरह से आप grammar check करना चाते हैं तो देखिए यहां पर आप simply text भी डाल सकते हैं और इसको check कर सकते हैं उसके अलावा आप एक file भी upload कर सकते हैं अगर आप content अभी तक upload नहीं किया है अपनी website पर अपने web page पर तो simply आप यहां पर जो आपकी content फाइल है उसको आप upload कर सकते हैं उसके लावा cloud से भी आप यहां पर कर सकते हैं या फिर simply अगर website है तो यहां पर आप URL पोड़ करेंगे तो मैं इस पर click करने वाली हूँ चीक है सबसे पहले मैं हमारी जो website है www.cubetic.com की इसको मैं यहां पर select कर लेती हूँ इसका URL कोपी कर लिया मैंने कोपी करने के बाद मैं मैं URL को यहां पर पेस्ट कर दूँगी detect language बैसे तो automatically detect कर लेगा यह language लेकिन आप select भी कर सकते हैं लेकिन यहां पर सवाल आता है कि English जैसे यहां पर है तो English भी कौन सी English है तो कई सारे इंडियन इंग्लिष ना ना आप प्रॉपर अमेरिकन रही है ना प्रॉपर बिर्टिश रही है तो इसी लिए मैं यह बोलूँगी कि आप खुदी detect कर लो language यह करने के बाद मैं हम चेक्ट करेंगी ठीक है आप देखिए थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा लाइक कुछी seconds और देखिए यहां पर पूरा जो आपकी website पर अपके webpage पर जो text पढ़ा है ना वो automatically सारा यहां पर आ जाएगा और सारी जो भी उसमें grammatical mistake है spelling mistakes है वो यहां पर आ जाएगे और साथी score भी आ जाएगा यह देखिए हमारा पूरा जितना भी text है वो सारा यहां पर आ चुका है आप यहां पर देखेंगे तो 96% around rate इसको मिला है मतलब 96% सही है हमारा content यह देखिए जो जो गलत है ना जहां पर spelling गलत है या फिर कुछ problem है तो वो यहां पर आ रहा है आप इसको select करोगे तो यहां पर यह बता भी देगा आप जैसे यह कह रहा है कि यहां पर आपको full stop लगाना चाहिए कुछ जैसे ignore भी कर सकते हैं यह mistake जैसी यह iPhone है तो iPhone में यह बोल रहे हैं कि iPhone का जो आय होता है न वो छोटा होता है तो यह छोटी छोटी जो mistakes है न वो भी यह बता देगा बट इससे इतना ज़्यादा फर्क नहीं बढ़ेगा आप तोड़ा और scroll down करेंगे न तो हो सकता है आपको कुछ बड़ी mistakes भी देखें जैसे यह e-commerce के बात करते हूं यह कह रहे है कि e-commerce के बीच में gap होना चाहिए छोटी-छोटी mistake भी यहाँ पर यह टूल आपको बता रहा है देखिए यह तो बहुत ही छोटी सी mistake है जैसे WordPress है तो WordPress को यह कह रहे है कि Word का W और Press का P आप दोनों ही बढ़ा कीजिए लेकिन यह इतनी बड़ी mistake नहीं है तो हम इसको इग्नोर कर सकते हैं लेकिन अगर आपको लगता है कोई बड़ी mistake है जो कि आपको सही करवानी चाहिए जैसे कोई spelling बिल्कुली गलत दिखी हुई है या फिर मैं कुछ ग्रेमेटिकल इस तरह की mistake आई हुई है तो आप उसको जरूट ही करवाईए ये वाला टूल जो है ने ये spelling आपको अच्छे से चेक करके बता देगा और आप इसके according अपने content writer को report कर सकते हैं और बता सकते हैं उनको कि यहाँ पर यह mistake है या फिर आप अपने client को भी बोल सकते हैं अब ये तो spell check करने हैं लिया हमने अब हम थोड़ी सी grammar भी check कर लेते हैं तो grammar check करने के लिए ये tool में आपको suggest करना चाहूंगी grammar.com इसमें आपर check website वाला option है वैसे तो आप normally text भी upload कर सकते हैं text upload करने के लिए grammar भी आप यूज़ कर सकते हैं wskubetech.com मैंने यहाँ पर अपनी website डाली और मैं अब check पर click करूंगे थोड़ा से टाइम लेगी सारी mistakes यहाँ पर बताने वाला है ये tool इसके अलावा भी अगर आपको tool मिलता है जहां पर आप URL पुट करके अपनी website का grammar चेक कर सकते हैं तो मुझे ज़रूर बताइए का comment section में चीक है यह देखिए यहाँ पर automatically language यहाँ पर इन्होंने पिक कर ली है errors 41 errors link ले हैं इतने total characters है और यह देखिए सारी mistakes यह बता रहा है कि यहाँ पर यह जैसी यह mistake है तो इसमें बता रहा है कि या तो यह spelling होगी या फिर यह होगी जैसे development में E missing है तो यहाँ पर इस चोड़ी चीज़ है क्योंकि देखिए content writer भी काफी चीज़ें रिखता है वो तो हो सकता है उससे थोड़ी बहुत भी गलती हो गई हो तो इस तरह से हम यहाँ पर check कर सकते हैं चीज़ें तो यहाँ पर आपको सारे errors मिल जाएंगे यह as it is जो है इसका screenshot लेकर या इसको save करके print करके आप अपने content writer को या फिर अपने client को आप भेज सकते हैं कि यह सारी mistakes हैं आप यह ठीक करवा लीजे ठीक है अभी जैसे इसमें बहुत ज़्यादा mistakes नहीं है तो इसका इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा इसकी ranking पर लेकिन कई सारी websites ऐसे होती हैं जिन पर बहुत ज़्यादा errors होता है तो make sure करें कि जितने errors हो सके हम उतने कम करवाएं keyword cannibalization जितना भारी यह नाम आपको सुनने में लग रहा है उतनी ही असानी से हम इस वीडियो में समझने वाले हैं कि keyword cannibalization क्या होता है और SEO में keyword cannibalization की क्या importance है और कैसे आप इसको avoid कर सकते हैं तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो अभी तक जिसने भी चानल नहीं सब्सक्राइब किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लो क्योंकि हम आपके लिए इतनी सारी वीडियो लेकर आते रहते हैं इतने सारे important courses लेकर आते रहते हैं तो आप भी नहीं कि आपसे कोई भी course मिस हो या फिर कोई भी वीडियो मिस हो तो free of course content आपको डबले स्क्राइब कर लो तो चलिए अब हम बात कर रहे थे keyword cannibalization की नाम पहले नाम को समझते हैं पहले word को समझते हैं फिर इसके concept पर जाएंगे cannibalization का मतलब होता है जब एक ही species के कोई भी organism है वो एक दूसरे को consume कर रहे हैं यानि एक दूसरे को ही खा रहे हैं यानि अपने जैसे को consume करना उसको नुक्सान पहुँचाना इसको हम cannibalization भोलते हैं चिक है तो keyword cannibalization क्या होता है कि जब हमारी website पर एक से ज़ादा web pages किसी एक keyword पर rank करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर rank कर रहे हैं इस condition को हम keyword cannibalization कहते हैं यानि हमारे दो web pages वो एक दूसरे को ही खा रहे हैं एक दूसरे को ही नुक्सान पहुचा रहे हैं तो अब देखिए सुनने में तो बहुत असान लगेगा कि for example कोई भी सर्च करता है Digital Marketing Company in Rajasthan तो मैं चाती हूँ कि WSQTEC उस पर rank करें लेकिन WSQTEC का Digital Marketing वाला web page और WSQTEC का ही SEO वाला web page ये दोनों ही इस keyword पर rank कर रहे हैं सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा होगा कि हमारी website के दो web page हैं की rank कर रहे हैं लेकिन अब क्या हो रहा है कि चलिए rank तो हो गए हमारे web pages लेकिन जब CTR यानि अगर मैं click through rate की बात करूँ तो वो दोनों में split हो गया यानि दोनों में बढ़ गया अगर 100 लोगों को भी वो दोनों web pages दिखते हैं तो 50 एक पर click करेंगे हो सकता है बाकी के दूसरे पर click करें अब इससे क्या होगा मेरी website के जो individual web pages की performance है वो split हो रही है तो इस चीज़ को हम avoid करेंगे और हम चाहेंगे कि हमारे जो web pages हैं वो अलग-अलग keyword पर rank करें जिससे 100% जो traffic है वो मैं चाहूंगी कि मेरी एक web page पर मिले चीक है हो सकता है कई लोग इस पर conflict भी करते हैं कि ये जो चीज़ है कि अगर एक ही keyword पर जादा web pages rank कर रहे हैं तो ये अच्छी है बात है हमारे लिए लेकिन अगर मैं long term की बात करूँ तो ये सही नहीं है हमारे लिए क्योंकि इससे हमारा CTR split हो रहा है हमारी audience divert हो रही है और हमारे web page की जो individual performance है वो effect हो रही है तो इसी लिए आपको ये try करना चाहिए कि जब भी आप keyword research कर रहे हैं तो आप हर एक web page के लिए जो भी आपके important web pages है उनके लिए अलग-अलग keywords आप targeted रखें focus keyword आपके हर एक web page का अलग-अलग होना चाहिए और time to time आपको ये check करते रहना है कि कहीं आप keyword cannibalization का शिकार तो नहीं हो रहे हैं तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी अब ये हम check कैसे करें कि हमारे website पर keyword cannibalization हो रहा है या नहीं हो रहा है तो इसके लिए simply देखिए मैं आपको कोई ऐसा tool recommend नहीं कर सकती simply जो keyword density checker है उसमें आप जाकर देख सकते हैं कि किसी web page का focus keyword क्या है और फिर आप simply एक excel sheet बना सकते हैं जिसमें आप एक web page का focus keyword यानि वो keyword जो कि बहुत ज़ादा बार use हुआ है जो कि हमारे title में भी है जो कि हमारे description में भी है URL में भी है उसको आप लिख सकते हो और फिर आप tally कर सकते हो कि क्या आपका कोई ऐसे एक से ज़ादा web pages तो नहीं हैं जहां पर आपने same focus keyword रखा हुआ है तो simple सा keyword cannibalization को हटाने का simple सा तरीका है कि जो आपके focus keyword हो web pages के वो सब के अलग-अलग हो specially जो primary keyword की मैं बात कर रही हूँ तो जो primary keyword आपने select किया हुआ है वो सब web pages का अलग-अलग हो तो इस video में हमने बात की keyword cannibalization के बारे में यह थोड़ा सा नया concept है जिसके बारे में जरूर आपको explore करना चाहिए और जब हम on-page SEO का project करेंगे तब मैं आपको definitely practically यह चेक करवाँगी कि किसी website पर keyword cannibalization हो रहा है या नहीं हो रहा है अभी तक हम SEO में काफी पार्ट कर चुके हैं अब बारी आती है images की क्योंकि images जिस भी एक important part होता है हमारे web page पर हमारी website पर तो उनको भी optimize करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है तो आज की इस video में image optimization में हम बात करने वाले हैं alt tag की या फिर से alt name भी बोला चाहता है तो alt tag क्या होता है कैसे हम इसको optimize करेंगे और क्या यह हमारी website की ranking को effect करेगा करेगा तो कैसे करेगा यह सारे जो questions के answers है वो मैं आपको देने वाली हूँ आज की इस एक video में तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं alt tag की चाहे आप alt tag कहिए या फिर alternate tag भी इसको बोला जाता है इसका नाम है full form alt का है alternate या फिर आप इसको alternate name भी बोल सकते हैं alt name भी इसे बोला जाता है या फिर alt attribute भी इसे कहा जाता है तो चाहे कोई भी नाम हो आपको confused नहीं होना है alt name हो चाहे alt tag हो चाहे फिर alt attribute हो यह सब ही एक ही है जी के अब चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर images को हम optimize करते क्यों हैं क्यों all tags में लगाएंगे क्यों इसका optimization करेंगे तो इसके देखिए simple सा इसका reason है कि जब भी हम कुछ भी type करते हैं हमारे google पर तो यहां पर आप देखेंगे कि sub पर आपको different different sections आते हैं जैसे यह आपको सारी चीज़े मतलब pages भी pictures भी सब कुछ यहां पर शो हो रहा है लेकिन अगर आप images section में तो आप देखेंगे तो यहां पर different different images है और इन सभी images की एक ranking है चीक है देखेंगे आप तो देखेंगे जैसे यह first pages पर यह कुछ images दी हुई है क्योंकि जब भी आप image को open करते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर तो उस image का source भी आपर open हो जाता है और image भी जब आप Google Analytics समझेंगे, Search Console समझेंगे, जब आप उसमें देखेंगे कि आपको traffic कहां से आ रहा है तो आप हाँ पर notice करेंगे तो कहीं न कहीं हम कह सकते हैं कि directly linked है web pages की ranking और images की ranking तो इसी दिया हम images को भी optimize करेंगे जिससे eventually हमारे web pages भी rank करें सबसे पहले तो ना देख लेते हैं कि आखिर alt name कहां देखता है और फिर मैं आपके साथ बात करूंगी कि आखिर यह होता क्या है अब यह देखिए यह wskubetic का ही मैंने एक web page उपन कर लिया है ठीक है यहां पर काफी सारा text लिखा हुआ है यहां पर एक image है इस image पर जैसे ही मैं इसको inspect करूंगी चीक है मैं inspect करने से क्या जाता है मारा source code open हो जाता है तो इस image को जैसी मैंने inspect किया तो देखी इसका यह element open हो गया है इसमें देखिए यह image source आ रहा है कि जहां पर यह image uploaded है server में और उसके अलावा यह आप देखेंगे alt इसके ओपर यह alt लिखा हुआ है और alt में क्या लिखा हुआ है यहां पर कुछ text लिखा हुआ है चीक है मैं इसको एक बार copy मैंने यहां पर कर लिया है notpad में जिससे आप better तरीके से यहां पर इसको कुछ भी change कर सकते हैं चीक है जैसे अभी यह android से related थी तो मैं यहां पर अगर android लिख दूँगी तो इसका जो tag है वो change हो जाएगा alt text change हो जाएगा और इस image का alt text क्या हो जाएगा android हो जाएगा चीक है यह बाकी तो इसका style है कि कहां पर इस image को रखना है वो सारी इसके उपर एक text overlaid है और उस text को मैं क्या बोलूँगी alt tag ठीक है अब देखिए सबसे पहले ना मैं आपको इसके बारे में एक story सुनाना चाहूंगी कि alt text जो है आखिर यह क्यों discover हुआ क्यों इसकी जरुरत पड़ी क्योंकि image तो मुझे देख रही है मुझे देख रही है क तब android से related है ठीक है लेकिन इसके उपर यह tag डालने की जरुरत क्या हुई basically alt tag एक ऐसा tag होता है जो कि हम एक image पर लगाते हैं और वो यह बताता है कि इस image के अंदर क्या है यानि इस image को describe करता है चीक है तो इसके बारे में मैं आपको एक story सुनाना चाहूंगी जिससे मुझे लगता है कि आप better समझ पाएंगे कि आखिर इस क्यों इसको develop किया गया क्यों जवरत पड़ी की image तो मुझे देख रही है कि image में यह है लेकिन इसके पीछे क्यों इसको describe किया गया देखिए जैसे अभी तो हम देख सकते हैं we are blessed लेकिन जो visually impaired लोग होते थे उनके लिए वो computer वो सीखते हैं, coding वेखरा, सब कुछ वो सीखते हैं लेकिन आपके one में सवाल आएगा कि वो चीज़ यह कैसे गरते हैं देखिए उनके लिए computer में कुछ special software होते हैं जिने हम screen readers बोलते हैं कि for example जैसे मैं mouse अपना इधर लेकर गई tap पर तो ये android app developer जो भी यहां लिखा हुआ ह जहां जा मैं इस cursor को लेके जाऊंगी वो automatically बोलता जाएगा जी text पर क्या पड़ा है लेकिन जो screen readers होते थे जो की specially design किये जाते थे blind people के लिए उनके लिए सबसे बड़ी problem होती है images में कि images को आप कैसे पढ़ सकते हो can you read an image अगर आज मैं इस image को देख रही हूं तो मैं बता सक तो इसलिए हम अपनी images में एक alternate name डालने लगे एक tag डालने लगे जो की यह describe करता है आखिर यह image किस बारे में है तो वहाँ पर यह development हुआ कि भाई आपको images के साथ एक old name डालना चाहिए जिससे screen readers अच्छे से पढ़ पाएं तो अब यह जो मैं आपको story बताए I hope इससे आपक एक idea मिला होगा कि all tag जो होता है all tag जो होता है वो कितना important होता है तो यही चीज अब हमें optimization के time करनी है क्योंकि यहाँ पर आपसे जो कोई भी search engine है वो यही expect करेगा कि आपकी image में जो actual में है वही आपके tag में हो यानि जो आपका description है क्योंकि all tag करा से क्या हो गया एक description हो गया तो वही आप description लिखिए जो जिससे related आपकी actual image है लेकिन जैसे में आपको बताया कि हमें इस तरह से optimize करना है जिससे की keywords पर भी हमें ध्यान जाए तो इसी लिए जो भी आपने keywords निकाले हैं उन keywords का भी आप use करेंगे लेकिन वो काफी natural तरीके से होना चाहिए चीक है image है मेरे पास जैसे मैंने भी आपको example दिया है जैसे android development की image थी ठीक है so इसमें android development तो हमें add करना ही है क्योंकि वो तो मेरी picture से directly related है लेकिन साथ में अगर मेरे keyword में जहां android development आ रहा था जैसे अगर मान दीजे मैं type करते हूं android development in Delhi ये भी मेरा एक keyword जो है वो मैं put कर सकती हूं all tag में ठीक तो आपकी image में है वही आपकी all tag में हो और साथ ही अपको ध्यान रखना है keyword का तो चलिए अब मैं कुछ आपको आपको samples भी दिखा देती हूं कि इस image के लिए basically हम क्या all tag रखेंगे अब जिसे ये एक website में उपन कर लिए ठीक है इस website पर basically recipe है कुछ easy white bread ठीक है ये recipe है इस recipe प दिया हुआ है तो ये जो alt लिखा हुआ है ये हमारा alt tag है तो इसका alt tag लिखा हुआ है white bread sliced on a wooden chopping board ये हमारा यहां पर alt दिया हुआ है और अगर आप इस image को देखेंगे तो ये एकदम accurate है क्योंकि ये white bread है जो की sliced हुई हुई है और ये एक wooden chopping board पर है तो ये एकदम सही इनोंने कह सकते हैं इसका alt tag दिया है और साथ ही इनका जो main जो recipe है white bread वो भी इनोंने यहां पर put की है लेकिन जो मैं आपको recommend करूँगी वो ये recommend करूँगी ठीक है इनोंने बहुत ही natural तरीके से रखा है लेकिन देखिए सिर्फ और सिर्फ हमें naturality पर नहीं बलकि थोड़ा सा हमारे ranking factor पर भी धिहान दे रहा है इसी लिए हम अपना यहां पर keyword भी put करेंगे तो instead of writing white bread मैं यहां पर लिख सकती थी white bread recipe और फिर उसके बाद में मेरा description है वो मैं लिख सकती थी ठीक है so यह क्या होता है इससे हम थोड़ा सा अपना keyword भी put कर देते और साथ ही साथ हम जो natural देंगे या लिखनी है जो actual में इस image में है और थोड़ा इसको अच्छे से देखते हैं तो देखिए यह Wikipedia का मैंने page open किया है जहां पर India की information लिखी हुई है तो यह देखिए यहां पर Indian national flag है तो मैं इसको अगर inspect करती हूँ तो आप देखिए इसका element यहां पर open हो जाएगा यह image का यहां इसके साथ साथ में image पर जो alt लगा हुआ है वो दिया हुआ है ठीके alt क्या दिया हुआ है horizontal tricolor flag bearing from top to bottom deep saffron white green horizontal band यानी एकदम इनोंने अच्छे से describe किया हुआ है इस picture को लेकिन देखिए हम यह बात मानते हैं कि जो Wikipedia है उसको खुद को rank कराने के जरूवत नहीं है क्योंकि उ लेकिन इनोंने इसी लिए इनोंने बहुती natural तरीके से यहां पर इस picture को describe किया है और उसके alt में चीजें लिखी है लेकिन हमें दोनों ही चीजों का धियान रखना है picture भी describe हो जाए और साथ में हमारे उस web page का जो focus keyword है वो भी उसमें include हो जाए तो यह दोनों चीजें आपको ध्यान में रखनी है तो यह देखे मैंने एक यह e-commerce website भी open कर ली है तो e-commerce website में जब भी हम all text को optimize करते हैं तो उसमें आपको चीज़ ध्यान रखनी है कि जो भी आपका product है उसकी जो भी image है उस image का all tag वही होगा जो की उस product का नाम है जीके जैसे कि यह example ले लेते हैं जैसे मै अगर मैं इंस्पेक करती हूँ तो आप देखेंगे कि इस image पर जो alt टला हुआ है यह देखेंगे तो अब मैं आपको दोनों ही website का idea दे दिया ब्लॉगिंग देख लीजे रेसिपी देख लीजेए e-commerce देख लीजे वहाँ पर all tag क्या होगा किसी image का जो की उस image में शो हो रहा है और e-commerce में क्या होगा जो की उस product का नाम है यह कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखने हैं और इसी तरह से आपको अपना all tag optimize करना है अगर आपकी website पर कुछ large size की images हैं तो उसका directly effect पड़ेगा आपकी website के page load time पर तो इसी दिये जब भी हम किसी website का SEO करते हैं तो content optimization में हम ध्यान रखते हैं कि आपकी website पर जो भी images है जो भी media है वो compressed हो यानि उसका size जितना हम चोटा कर सकते हैं उतना हम चोटा करने की कोशिश करेंगी जिससे हमारी website का page load time कम हो जाए यानि website fast हो जाए तो चलिए फिर तो जानते हैं कि कैसे हम images को compress कर सकते हैं इसके क्या क्या फायदे हैं और basically इसको मैं practical करके भी आपको इसी वीडियो में दिखाने वाली हूँ तो आज किस वीडियो में हम image optimization के important part कि image के size compression की बात करने वाले हैं तो जैसा मैं आपको पहले पहली वाली वीडियो में बता चुकी हूँ कि images को optimize करना भी बहुत जादर ज़रूरी होता है इससे पहले वाली वीडियो में हमने बात की है all tag की कैसे आप all tag को optimize करेंगे कैसे importants है यह हम already समझ चुके हैं नहीं वीडियो देखी तो description box से आपको SEO की complete playlist का link मिल जाएगा so make sure करें कि एक भी वीडियो आपसे miss ना हो तो चलिए आज हम compression की बात करने वाले हैं कि images को compress करना क्यों जरूरी है तो इसके लिए काम करते हैं एक बार browser पर चलते हैं ओके जैसे मैं और आप देखेंगे तो इसमें सिर्फ एक ही image मुझे देख रही है बाकी तो यह logo है बाकी इतनी सारी images यहां पर मुझे बहुत जादा नहीं देख रही है यह कुछ यहां पर images जो की बहुत ही easily यहां पर load हो चुकी है तो यह image है तो इस image को मैं यहां पर करती हूँ inspect करने के जैसे ही आप यह जो जहां पर यह upload की गई है यानि इसका जो source है इस image को उस पर लेके जाएंगे तो आपको यहां पर इस file का यानि इस image का size देखेगा तो इसका size आप देख सकते हैं तो that is 84.9 KB जीके जो की काफी छोड़ा size है और यही सब suggest करते हैं कि 100 KB से कम ही आपकी कि पर कोई इमेज होनी चाहिए अगर माल लिजेए पूरे वेब पेज पर एक ही इमेज है तो इसका size बड़ा रख सकते हो बट उसमें भी recommended होता है कि जितना चोड़ा आपको किसी image का size कर सकते हो उतना आपको करना चाहिए चीक है यह मैं कुछ जो बड़ी websites हैं जो की काफी popular ह जैसे यह इसी website की एक और image है तो मैं इसका example लेती हूँ तो आप देखेंगे तो इसका size भी आप देखेंगे तो 33.4K भी है तो मतलब काफी चोटी image है चीक है अब चलिए कुछ हम और example ले लेते हैं तो वैसे ही अगर मैं example लेती हूँ जैसे डबली स्क्यूब टेक का तो ड images लगाई हुई है so basically conclusion क्या निकलता है कि जितनी जादा आपकी website पर media या फिर मैं कहूं images अगर छोटे size की होंगी उनको load होने में time कम लगेगा और आपकी website की speed जो है वो increase हो जाएगी तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम अपनी website की images जो media है उसको compress करें अब इसके लि आपको कुछ image compression tools use करने चाहिए बहुत सारी tools आपको मिल जाएंगे कोई भी आप Google पर search कर सकते हो मैं कोई specific आपको recommend करूंगी compress JPEG यह काफी popular है उसके लावा आप देखेंगे तो tiny PNG यह मतलब यहाँ पर popular है तो कुछ जो भी आपको ठीक लगे image compressor जो आपको ठीक लगे उस tool का यूज करके image को compress कर सकते हो ठीक है normally आपको यहाँ पर आपकी images पूट करनी है उनको compress करना है और आप उसको अपनी sheet में फिल कर सकते हो यह फिर drive पे upload करके आप अपने client को दे सकते हो वो आपके ओपर है totally ठीक है लेकिन मैं आपको WordPress की website पर कि किस तरह से आप अपनी images को एक साथ compress कर सकते हो यह मैं आपको दिखा देती हूं तो इसके लिए यह देखे WordPress में आ चुके है इसके लिए आपको एक simple सा plugin में आपको बताने वाले हैं जो आप use कीजेगा और आप सारी images को WordPress पर आपकी website है तो एक साथ ही आप उनको compress कर सकते हैं और जो आप future में जो भी आप images upload करेंगे वो automatically compressed हो जाएंगी चीक है तो इसके लिए चली एक plugin install कर लेते हैं plugin का नाम आपको डाइब करना है that is WP Optimizer यह आपको मिल जाएगा देखिए यह वाला plugin है आप इसको अच्छे से देख लीजिए WP Optimize इस तरह से यह आपको email मिलेगा इस तरह से लोगों इसका ध्या अब activate करने के बाद आपके installed plugins में आपको यहां पर optimize पर करना है क्लिप जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह का दिखाई देगा आपको चीक है आपको जाना है यह देखिए यहां पर section दिख रहा है इमेज तो हम इमेज पर करेंगे क्लिक अब जैसी इमेज पर क्लिक करेंगे तो देखिए इसको scroll down कीजेगा तो यहां पर आपको यह काफी सारी चीज़ें आ जाएंगी चीक है सबसे पहला है compress images सबसे पहला आप अपने इमेज को compress कर सकते हैं यहां पर यह option है that is automatically compressed newly added images जो भी नई added images हो उनको आप automatically compress कर पाएंगे यहां पर option ह है तो जब भी आप कोई भी नई इमेज अपडेट करेंगे तो automatically compress हो जाएगी जितना maximum वो हो सकती है यहां पर को चीज़ें दी हुई है कि आपको क्या चीज़ें ध्यान रखना है तो यहां पर है कि हमें maximum compression ध्यान रखना है यहां पर इसको आप लेके जाएंगे तो लिए मैं आपको सज्जिस करूंगी कि इसको मेड़ पॉइंट में कर दो कि बिसिकली रेंज है चीक है उसके अलावा यहां पर आपकी प्राइटीज भी है कि आप्राइटाइस कीजिए maximum compression को यह फिर प्राइटाइस कीजिए कि retention of details की हमारी quality नहीं होनी चाहिए लेकिन हमने किस्टम किया हुआ है तो आप अपने recordings को चूज कर सकते हो उसके अलावा यह देखिए कुछ images मैंने upload कर दी तो इन images को आप select करके और इनको compress the selected images पर भी click कर सकते हो ठीक है तो जैसे माल लीजे कोई images है यहां पर जो भी यहां पर upload की गई है तो compress the selected images हम करेंगे और देखिए कि यहां पर यह compression हो रहा है यह देखिए यह तीनों images जो है compress हो चुकी है और यह जैसे ही compress यह हो चुकी है यहां से यह हट जाएंगी चीक है तो आप इसको refresh भी कर सकते हो तो यहां पर और कोई images है जिनको compression की ज़रुरत है जो जादा क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि images यहां पर तो जो भी images थी तो वह compress हो चुकी है यहां पर उसके अलावा जैसे हम इसको automatically compress newly added images तो बार बार हमें यह करने की जोरत नहीं पड़ेगी अधर यहां पर अगर कोई previously added images है तो उनको आप एक साथ सालेक करके और compress कर सकते हो ठीक है तो यह काफी अच्छा टूल है ले लेकिन उसके लिए आपको प्रीमिम वर्जिन लेना पड़ेगा लेकिन इसके लिए मैं आपको एक और प्लग-इन बता दूंगी तो लेजी लोड पर यहां पर एक ऐसा सिंबल आजा है जो कि यह मेंज है यहां पर और यह इमेज यहां पर लोड हो रही है तो इस फंक्शन को बेसिकली हम कहते हैं लेजी लोड तो लेजी लोड अगर आप अपनी वेबसाइट में इनेबल करना चाहते हैं कि जब तक आपकी वेबसाइट पर इमेज लोड हो तब तक वहां पर कुछ भी लिखा हुआ आ जाए या यह वहां पर कोई और इमेज आ जाए तो इसके लि लेजी लोड इमेज, उप्तिमाइज़ेशन और कंप्रेसिमेज, इसको में इंस्टॉल कर लेती हूं, तो मैं आपको दोनों ही टुटोरियल दे रही हूं, कभी smush काम नहीं करें आपके लिए तो आप WP optimizer यूज ले सकते हो, नहीं, WP optimizer नहीं लेना चाहते हो, तो आप smush का सब्सक्राइब करें, जिससे आप images को अच्छे से optimize कर पाऊगे, तो यह देखिए, यह smush का यहां पर डाशबोर्ड है, तो smush में, मैं बल्क smush, smush का मतलब compression ही है, तो इसको मैं थोड़ा से सट अप कर देती हूं, या फिर मैं skip एक बर करके आपको बता देती हूं, तो यहा करें कि 5 images को आपको smush करना पड़ेगा, तो देखिए, बल्क smush नाओ, कि एक साथ ही आप सबको smush कर सकते हैं, या पर चालो हो गई, यह सारी images जो थी हमारी वो smush हो चुगी, बस यह है कि यहां पर आपको यह नहीं रिखेगा कि कितना compression हुआ है, कितना नहीं हुआ है, जो क smush के ही डाश बोर्ड में आपको यहां पर lazy load को एक बार open कर लेते हैं, तो lazy load को भी हम activate कर सकते हैं, यह मैंने देखिए, यहां पर activate कर दिया है, अब यहां पर आप देखेंगे, तो देखिए, यह activate करने के बाद कुछ चीज हैं, जैसे क्या-क्या media यहां पर lazy load शो होगा किस तो देखिए, सारे ही हमने इसलेकिए, यहां पर आपकी इमेज हो सकती है, तो आप मेक्शूर करेंगे कि जाय किसी भी फॉर्मेंट में आपकी इमेज है लेकिन उसके लिए lazy load लग जाए, उसके अलावा यहां पर आपकी यहां पूछा चाहा है कि लिए लेजी लोड यानी जब तक आपकी इमेज लोड ना हो, तब तक वहां पर क्या शो हो, पहला उप्शन है यानी आप फेड़ इमेज दिख जाए, जैसे मान लीजे डबलो स्क्यूब टेक का जिसे यह एग्जामपल लेती हूं, यह वाली इमेज है, तो जब तक यह लोड नहीं हो रही इसी पर इस यही इमेज फेड होके लग जाए, यानी फेड़ एक सिंबल जैसा आ जाए, या फिर दूसरा तरीक है, इस तरह से कुछ राउंडिंग वाला साइन होता है, वो आ जाए, यहां पर आप चूज कर सकते हैं, उसके लावा प्लेस ओल्डर, कि जब तक आपकी इमेज लोड इस यह इनिमेशन अगर आप चूज करते हैं, तो यहां पर डिरेशन भी दिखा सकते हैं, डिले भी यहां पर चूज कर सकते हैं, बागी स्पिनर चाहें, जैसी यह मैंने स्पिनर जो है सलेक कर लिया, यह सलेक करने के बाद में स्क्रोल डाउन करेंगे, और यहां पर सेफ कर देंगे, अब मालनीजे यह चीज आपको हटानी है, तो simply आप इसको डी अक्टिवेट कर देंगे, तो यह लेजी लोड का ओप्शन जो हमने लगाया था, वो हमने हटा भी दिया है, तो दोनों ही चीज आप कर सकते हैं, तो इस वीडियो में हमने बात की कैसे आप अपनी इमेज़ को कमप्रेस कर सकते हैं, और साथ ही कैसे लेजी लोड लगा सकते हैं, अगर आपकी वेबसाइट कोडिंग में बनी हुई है, तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी, कि जो भी आप अपनी SEO रिपोर्ट बेजें, उसमें आप यह मेंशन करें, तो आप यह एजी लोड तो आर वेबसाइट, कि जब तक हमारी इमेज लोड ना हो, तब तक वहाँ पर कोछ ऐसा सिंबल आता रहे, जिससे हमारी यूजर को पता रहे कि यहाँ पर कोई इमेज है, जो कि अभी लोड हो रही है, चीक है, तो वर्डप्रेस पर तो मैं आपको प्रैक्टि कि अभी आप किसी वेबसाइट के टेक्निकल इस्यो की बात करते हो, तो आखिर उसमें क्या-क्या फैक्टर्स कंसिडर किये जाते हैं, यह सारे हम समझने वाले हैं इस वीडियो में, तो हमारा कम्प्लीट कोर्स चल रहा है, जिसमें आपको कम्प्लीट एस्यो टुटाउसन कि यह एक ओन-पेज का ही हिस्सा है, तो ओन-पेज का टेक्निकल पार्ट अब शुरू हो रहा है, अब जो नेक्स वीडियो आएंगी उसमें आपको टेक्निकल इस्यो ही देखने को मिलेगा, तो चलिए फर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, सो जैसे हम ने बताया, आज हम बात करने वाले हैं टेक्निकल इस्यो की, सबसे पहले समझते हैं टेक्निकल इस्यो किया है, वैसे मैं इसके लिए एक वीडियो भी ला चुकी हूँ, जहां पर हमने डिस्कुस किया था कि टेक्निकल इस्यो ऑन-पेज का पार्ट है या नहीं, क्या इसको अलग करना चाहिए, वो हम अलड़ी वीडियो देख चुके हैं, नहीं देखे तो प्लेलिस उठालो, प्लेलिस सारी वीडियो देख लो, चीक है, सो टेक्निकल इस्यो होता क्या है, बहुत ही सिंपल लांगविज में समझेंगे, क्योंकि थियोरी पर ज्यादा फोकस नहीं करना, फोकस करना प्राक्टिकल पर, देखिए, टेक्निकल इस्यो यानि किसी भी वेब साइट, किसी भी वेब पेज के टेक्निकल आस्पेक्ट्स को, टेक्निकल करेक्टर्स्टिक्स को सही करना, ऑप्टिमाईज करना, जिससे कि हमारी वेब साइट की रैंकिंग बढ़ सके सर्प पर और जब मैं technical factors की बात करती हूँ तो technical factors में जादा तर factors इसलिए किया जाते हैं जिससे कि हमारी website की indexing crawling better हो पाए तो indexing crawling क्या होता है अगर ये नहीं समझा तो how does a search engine work ये आपको playlist में वीडियो मिल जाएगी ये देखना तो आप पूरा समझ जाएंगे कि मैं क्या बात कर रहे हूँ चीक है इसलिए मैंने काया कि starting से वीडियो देखना शुरू करो और end तक वीडियो देखो चीक है चलिए तो technical SEO समझगे कि website के जो technical aspects है technical characteristics है उनको सही करना उनको optimize करना जिससे कि हमारी website के ranking बढ़ सके चीक है on page का ही एक हिस्सा होता है क्योंकि इसे हम करते हैं अपनी website पर already इस पर discuss कर चुके हैं हम चीक है कि technical SEO क्या है एक on page का हिस्सा है तो technical में भी हम क्या कर रहे हैं हमारी website के कि most of the factors जिनको हम optimize करते हैं technical SEO में वो one time होते हैं मतलब क्योंकि on page के अगर मैं और किसी पार्ट की बात करू या मैं off page की बात करो तो उसमें continuously हमें काम करते रहना पड़ता है जिसे हमारी ranking सोधर लेकिन mostly जो आप technical SEO में चीजें optimize करते हो वो एक ही बार होती है यानि overall website पर एक जारी वो चीजें अपलाएं होती है most of मैं सारी की बात ने कर लेकिन जादा तर जो चीजें होती है technical SEO में वो once in a while की होती है जैसे की SSL की हम बात करेंगे तो SSL certificate एक बार ही आपकी website पर लगता है उसके बाद आप उसको शेडने की ज़रत नहीं है तो वैसे कई सारे ऐसे factors य तो वो क्या-क्या होते हैं चीके यह चुरू करते हैं पूरी लिस्ट अच्छे से देखना और अब इन इन वीडियो में मैं आपको एक इंट्रोडक्शन तो दे दूंगी लेकिन इन सारे factors की अलग से वीडियो लेकर आने वाली हूं तो एक भी वीडियो मस करना अभी यह सि से पहले हम यह देखते हैं कि website की indexing crawling अच्छे से हो पाए तो जब भी Google का crawler या किसी भी search engine का crawler हमारी website पर आए तो वो हर एक link को अच्छे से क्रॉल करें हर एक link पर उसकी नजर जाए इसके लिए हम उसे एक map प्रवाइड करते हैं map जिसे हम site map बोलते हैं तो site map क्या होता है this is the collection of our links जहां पर हमारी website के वो links होते हैं जिने हम crawl करवाना चाहते हैं तो site map generate करना site map को submit कराना search engine को यह एक important चीज होती है जो कि आपको करनी ही पड़ती है जब भी हम किसी website का technical SEO करते हैं तो site map.eximl यह आपकी checklist मुझे लगता है कि नमबर वन पर होना चाहिए टेकनिकर SEO की जब भी हम बात कर रहे हैं देखिए अब जैसे मैंने साइट माप की बात की तो मैं आपको आने वाली वीडियो में एक एक डिटेल में संझाऊंगी कैसे हम generate करेंगे कैसे हम सब्मिट के करेंगे WordPress की website पर कैसे करेंगे non WordPress पर हम कैसे submit करेंगे यह सारी तरीके में आपको बताने वाली हूँ तो site map basically क्या है एक collection of link है जहां पर जो हम search engine को provide करते हैं कि आप जब भी हमारी website को crawl करने आए तो यह सारे web pages को जरूर कंसिडर कीजेगा चीक है तो यह site map को हमें provide करवाना करना बहुत ज़रूरी होता है जब मैं crawler के लिए इतना सोच रही हूँ कि crawler को एक map की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं अपनी audience के लिए भी मुझे सोचना पड़ेगा तो जैसे मैंने site map.xml प्रवाइड करवाया search engine को search engine की better crawling के लिए वैसे ही मैं site map प्रवाईड करवाऊंग जब हमारी website बहुत बड़ी होती है तो जब हमारी website बहुत बड़ी होती है तो audience के लिए हमारी traffic के लिए यह जानना कि कौन सी website पर क्या content पड़ा है या फिर कौन सा page कहां पर है यह ठूड़ना तुड़ा मुश्किल हो जाता है तो इसके लिए हमने क्या किया है यह देखिए यहां पर इस website पर यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर इसको क्लिक करेंगे तो यह एक sitemap पर मुझे लेके गया इस sitemap पर क्या है देखी इस website पर यह जो mh.gov website है इस पर जितने भी pages है उन सब के यह देखी इस तरह की indexing पड़ी है यानि अब मुझे मैंने यह sitemap खोला अच्छा आप मुझे कहा जाना है अब मुझे जैसे government schemes की बात करनी तो मैं schemes वाले इस पर क्लिक करूंगी तो मैं schemes वाले page पर चली जाओंगी इस website के चीके उसके अलावा हर एक page आपको यहां पर मिल जाएगा तो यह sitemap किसके लिए audience के तो जैसे मैं आपको बताया है 2020 में हमें audience पर focus करना है तो audience पर focus करेंगे तो उनको भी एक हमें map देना पड़ेगा कि यह हमारी website है तो आप इस पर crawl कर सकते हैं वैसे ही अगर मैं flipkart की बात करूं तो यह देखिए flipkart पर भी flipkart का भी खुद का site map है देखिए अब स्क्रोल करेंगे तो आप देखिएंगे कि नीचे तो यह देखिएंगे तो यह देखिएंगे तो पॉलिसी में भी तर साइट मैप दिया हुआ है तो ऐसी जो website होती है जिनका navigation थोड़ा साइट होता है बहुत सारे pages होते है यह पर मैं को बड़ी websites होती है तो वैस उस ताइम में हम crawler को तो प्रवाइड करेंगे ही site map लेकिन हमें audience को भी प्रवाइड करना होता है तो यह दोनों अलग अलग steps होते हैं तो sitemap.xml आपको generate करके submit करना है उसी के साथ साथ आपको sitemap.stml भी recommended है अगर आपकी website काफी बड़ी है तो चीक है तो यह दो चीज हो गई अब next की बात कर तो हमारी website पर कई सारे ऐसे pages भी हो सकते हैं जिन्हें हम चाहते हैं कि Google ना crawl करवाए ना ही उनके indexing करवाए क्यों ऐसा हम करेंगे देखिए for example जैसे WS kubetech की मैं बात करती हूं WS kubetech पर हम different training different courses provide करते हैं तो वह page जहां पर मेरी audience का कुछ data feeded है ठीक है यहां पर कुछ data है उनका जो personal account है क्या मैं चाहूंगी कि यह page rank करे या फिर यह page index हो कोई भी इसको देख पाए नहीं यह security reason की वज़े से same with banking websites होती है तो banking website में जह personal information पढ़ी है किसी user की तो मैं नहीं चाहूंगी कि मेरा जो search engine है वो से crawl करे या फिर उसे read करे और उसे index करवाए तो इसी लिए ह हम एक tag लगाते हैं हमारे pages पर जिसे हम कहते है robots.txt file इस file में होता क्या है short में अगर मैं अपको बताओ तो in file में वो links की list होती है जिने हम crawl नहीं करवाना चाते है जिनकी हम indexing नहीं करवाना चाते है तो robots.txt file भी attach करना अपनी website के साथ जरूरी होता है especially तब जब आप चाहत है कि आपकी website का कोई page crawl ना हो नहीं वो index हो चीक है तो robot.txt भी एक बहुत important aspect होता है जो कि हम consider करेंगे अब next जो वीडियो आएंगी उसमें robot.txt भाली देखना जरूर वीडियो उसमें आपको एक चीज है कि कैसे हम इसको generate करेंगे कैसे add करेंगे क्या के चीजने को ध्यान र कि आपके ओडियन्स को जब भी कीवर टाइप करें तो उन्हें वो pages fast देखें यानि उनका experience उधरे तो हर सर्च एंजन यही चाहता है तो हमें भी यही टार्गिट करना है कि आपकी जो website है उसकी speed अच्छी हो तो website की speed को increase करना यानि उसका page load time कम करना इस पर भी हम ध्यान द करते हैं जैसे javascript or css को हम optimize करेंगे कैसे करते हैं यह सारी चीज़े हमें जरूर आनी चाहिए जिससे कि हमारी website की speed सुधरे और ultimately हमारे user का experience भी क्योंकि user का experience अचा रहेगा website की speed अची रहेगी तो dual time बढ़ेगा अब dual time क्या होता है इसके लिए already video ला चुगी हो ठीक है अची निकल SEO की बात करती हूं उसके अलावा SSL certificate यानी Secure Sockets Layer Certificate क्योंकि ना 2014 में Google ने बोला था that I want to see SSL everywhere मतब गूगल जाता है कि उसकी जितने भी सर्ब पर websites rank करें या फिर इंडेक्स होना सब में SSL certificate लगा हो अब SSL certificate क्या होता है कि basically यह एक encrypted link create करता है web browser और server के बीच मे जिससे की ultimate अगर मैं आपको बहुत short मैं बोलू तो आपकी website secured है यह यह बताता है ठीके तो Google बोलता है कि मेरे को हर एक मतलब website पर web page पर SSL चाहिए तो मतलब जब Google ऐसा कह रहा है तो obviously बात है कि यह चीज़ definitely हमारी ranking को effect करने वाली है ठीके मैं बता देते हूं कि कैसे यह पता हमारे जो URL दिखे वो कुछ इस तरह से दिखे that is STTPS चीक है और बाकी हमारा आगे डोमेन नेम आज आएगा चीक है तो यह चीज़ हमें थेहान रखने है इसको कैसे लगाना है कैसे पूट करना यह सारी चीज़ हम देखेंगे उसके अलावा हम बात करेंगे टेकनिकल SEO में क कि नाम थोड़ा सा बड़ा है बट बहुत इजी कॉंसेप्ट है और सिर्फ दो मिनट का गाम है जैसे मैं चाहते हूं कि wskubetech.com मेरी वेबसाइट है इस पर ट्राफिक है तो कोई परसन अगर wskubetech.com टाइप करे या फिर कोई टाइप करे www.wskubetech.com या फिर कोई टाइप www.wskubetech.com तो उन्हें मेरा जो पेज है यानि जो मेरी मेरी में वेबसाइट है वही दिखे तो इसके लिए मैं चाहूंगी कि यह जो डिपलिकेसी है यहां पर हट जाए चाहे कोई www.wskubetech.com ही दिखना चाहिए और मेरा जो में डोमेन नेम है वही ओपन होना चाहिए तो लिए हम किनॉनिकल टाग का यूस करते हैं अब वो कैसे लगाते हैं वो कैसा दिखता है इसके लिए अलग से सापरेटेड में वीडियो लेकर आने वाली हूँ तो किनॉनिकल टाग ऑप्तिमाइजेशन बहुत इंपॉर्टन पार्ट है टेकनिकल असी हो का इसके लावा हम जिसमें 401, 301, 302 की हम जाधा बात करेंगे अब यह एक एक की मैं हम डीटेल में बात करेंगे लेकर आपको बता देती हूं कि हमें क्यों अपलाई करना है देखिए जैसे कि मैंने यहां पर एक यूर्ल टाइप किया डाट डाट कॉम और मुझे यहां पर कुछ एक बडिकु तो देखिए यह पेज अवेलिबल नहीं है तो अगर यह अवेलिबल नहीं है तो इसको हम बोलता है 404 error यानि जो आप सर्वर पर पेज ढूंड रहे हैं वो अवेलिबल ही नहीं है तो ऐसे मैं लेकिन मेरा डोमेन नेम सही डाला है किसी भी ओडियंस ने तो मैं चाहूंगी कि वो लांड करें मेरी ही वेबसाइट पर इसी लिए हमें हमारी वेबसाइट में कुछ specific redirection बनाने पड़ते हैं जैसे कि यह एक rear direction आया यह पेज अवेलिबल नहीं है तो क्या मेरी ओडियंस को मैं जाने दूंगी नहीं तो मैंने उसे एक ऐसे पेज पर लांड करवाया ज लेकिन मैं यहां सर्विसस से यहां पर SEO, SEO, मतलब Digital Marketing का कोई भी पेज जो मुझे चाहिए मैं उस पर यहां पर डिरेक्ट जा सकती हूँ अब इससे होगा यह कि आपकी audience गलत URL पुट करने के बावजूद भी वो आपकी किसी वेब पेज पर डिरेक्ट हो सकती है यानि इसकी डिटेल में हमें समझना और optimize करना बहुत जादा ज़रूरी हो जाता है जब भी हम technical SEO की बात करते हैं इसी के साथ ही हमें अपनी website का चेक करना होता है W3C Validation W3C basically एक organization है जो कि आपकी website के web documents की validation को check करती है ये check करती है कि वो valid है या नहीं है तो validation W3C का बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि अगर आप fail हो जाते हैं तो इसमें क्या होदा है कि आपको poor traffic आपका हो सकता है website में प्रॉब्लम आ सकती है तो और वो हम बिल्कुल नहीं करते हैं कि तो किसी भी website का W3C validation check करना और से सही करना बहुत ज़रूरी हो जाता है किसी के साथ ही आपने देखा होगा कि किसी भी URL को आप social media पर या फिर आप WhatsApp पर ही normal किसी को share करते हो तो आप देखने है कि एक तो normally link वहाँ पर गया लेकिन कई पर आपने देखा होगा कि वह तो आप देखोगे तो वह एक box बन जाएगा वो पॉसिबल होता है open graph tag से तो open graph कैसे लगाते हैं और Facebook के लिए कैसे लगेगा Instagram के लिए WhatsApp के लिए कैसे लगेगा इसके लिए हम कुछ tools का use करते हैं वह कैसे करते हैं इसके लिए separated videos आ रही है तो open graph को enable करना हमारी website पर ज़रूर skimma markup या फिर हम इसे structure data भी कहते हैं तो structure data भी आपको अपनी website में add करना जरूरी होता है जिससे की sub पर आपकी website का presentation और भी ज़्यादा इंप्रूव हो सके जैसे मैंने WSqiptic यहाँ पर टाइप किया है तो आप देखेंगे तो sub पर simply WSqiptic नहीं दिख रहा बलकि WSqiptic में यह देखें, our clients, about us, store, location, यह कुछ जो major links है वो यहाँ पर शोर है उसी के साथ ही आप इदर right hand side में देखोगे तो यहाँ पर Google की हमारी rating उसके लाव आप और scroll down करोगे तो Facebook की rating, Just Dial ने कितनी rating दी होई है, कुछ important reviews, यह सारी चीज़ें उसके लाव आप यहाँ पर देखेंग यह सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं इस पूरे कोर्स में. उस टाइम हम site map ज़रूर create करते हैं और submit करते हैं, तो site map क्या होता है, कैसे हम उसको generate करते हैं, कितने types के site maps होते हैं, complete information आज की इस एक वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो चले फिर वीडियो को शुरू करते हैं, तो जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं site maps की, site maps, जैसे नाम से ही, मैंने भी आपको बताया, कि map है, यहाँ पर पूरा data है, कि आपकी website पर कहां, क्या चीज पड़ी है, और कोई भी person आपकी website पर आता है, तो उसे scroll कर देगा, तो आप सवाल आते हैं, कि हमारी website पर कौन आएगा, देखिया, हमारी website पर दो लोग आएंगे और दोनों ही हमारे लिए बहुत ही जादा important है, पहला person आएगा crawler, छीक है, कोई search engine कैसे काम करता है, यह हम समझ चुके हैं, कि सबसे पहले crawling होती है, फिर indexing होती है, और फिर उसकी ranking दी जाती है, उनके web pages को, तो crawler को हमें अच्छी दरीके से अपनी website घुमाना, यानि हमारी पूरी website को अच्छे से crawl कर पाए, इसके लिए हम चाहेंगे कि उसको proper navigation मिले, और दूसरा person जो हमारी website पर आएगा, वो होगा हमारी audience, क्योंकि देखिए, जो भी हम कर रहे हैं, यह सारा जो game चल रहा है, जो SEO जो हम कर रहे हैं, यह किसके लिए हो रहा है, यह audience के लिए हो रह complete navigation मिले, जिससे एक भी जगा उनसे miss ना हो, especially वो जगा जो आप चाहते हैं, कि वो explore करें, तो दोनों ही person के लिए, crawler के लिए, as well as audience के लिए, हम site maps create करते हैं, दोनों के लिए ही, अलग टाइप के site map create किये जाते हैं, उसकी हम इसी video में बात करेंगे, तो site map, अब थोड़ा सा अब ही तो आप समझ चुके होंगे, कि वैसे तो site map का logic आपको clear हो गया होगा, लेकिन definition देख लेते हैं, कि आपके इसकी definition क्या है, और बहुत ही simple रखने के मैंने कोशिश की है, because मैं believe करती हूँ, practical knowledge पर, तो इसलिए हम आपको practical करके दिखाने वाले, कैसे आपको site map create करने, कै बहुत ही simple language में, site map क्या होता है, आपकी website पर जितने भी URLS है, या फिर मैं कहूँ, आपकी website पर जितने भी pages है, उन सबकी एक list है, कि हमारी website पर ये link है, हमारी website पर ये link है, तो हमारी audience के लिए भी, हमारे crawler के लिए भी, दोनों के लिए navigate करना बहुत ही असान हो जाता है, त search engine के साथ साथ ही हमारी audience को भी बताता है कि कहां और क्या content पड़ा है, तो ये बहुत ही simple language, आपसे कभी भी इंट्रिव्यो में पूछा जाए, या कोई भी पूछे कि क्या होता site map, तो site map is basically a list of all the URLs available on your website, तो ये होता है हमारा site map, अब एक ऐसा सवाल जो हो सकता है, आपके mind मे ये doubt बिलकुल अपने दिमाग से निकाल देना, हो सकता है कोई आपसे पोच पी ले, कि अगर किसी website का site map हमने submit नहीं किया है search engine को, तो ऐसा नहीं है कि उसके crawling नहीं होगी, देखिए site map का तो अभी concept आया है, SEO अभी आया है, लेकिन इतने सालों से websites बन रही है, search engines हैं, तो क्य वो काम नहीं कर रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है, तो अगर आप किसी website का site map submit नहीं करते, तो इसका मतलब ये नहीं है कि crawling नहीं होगी, crawling होगी, लेकिन हम ये क्यों submit कर रहे हैं, जिससे better crawling हो पाए, चीक है, समझ में है, audience आएगी, audience को अगर site map नहीं दिखे का website पर तो ऐसा नह होगा कि audience हमारी चली जाएगी, वापस उसको मिलेगी, नहीं, pages मिलेंगे, internal linking हम इसलिए तो करते हैं, लेकिन better तरीके से वो explore कर पाए हमारे page को, better तरीके से navigation हो पाए, इसलिए हम site map submit कर रहे हैं, चीक है, आग किसी website का आप SEO नहीं करते, तो इसका मतलब ये थोड़ना है कि website वो rank ही नहीं करेगी, या फिर website सर्फ पर दिखेगी नहीं, दिखेगी, लेकर उसके ranking high हो पाए, better हो पाए, इसलिए हम SEO कर रहे हैं, तो ये चीज़ दिमाग से निकाल देना कि अगर site map submit नहीं किया है, तो crawling नहीं होगी, ऐसा नहीं होता है, crawling होगी, लेकिन better crawling के लिए हम submit कर पर देखेगी, दो पेज़ अटाज़ है, one is page two and page three, page two पर दो लिंक अटाज़ है, फिर page five पर दो और pages, page seven पर page eight अटाज़ है, page eight, page nine पर जा रहा है, अब ये हमारा normal cycle है, अब जिसे माल लीजे, website पर हमारा crawler आता है, या फिर मैं कहूं मेरी audience ही आती है, तो audience या फिर crawler न क क्या किया, कि home page से, वो सीधा third page पर चला गया, अब मुझे बताइए कि third page से, आगे जाने का link है, नहीं है, अब उसको क्या गरना पड़ेगा, वापिस आना पड़ेगा home page पर, और इस चीज़ की probability है, कि वो यहीं सही वापिस चला जाए, चीक हो सकता है, same with, अगर आप बोल को as well as हमारी audience को इस तरह से एक list प्रवाइट करवाते हैं, जिसमें हमारे हर एक web page का link होता है, जैसे कि home page हो गया, page 2, page 3 है, अब यहाँ पर कोई भी person आएगा, तो home page चेक कर लेगा, page 2 कर लेगा, page 3 कर लेगा, और इसी तरह से वो सारी अच्छे से crawling कर लेगा, और हमारी audience के अब बात आती है कि site map के जो मैंने आपको दो types बताएं कि एक हमें crawler के लिए बनाना है, एक हमें audience के लिए बनाना है, तो ये क्या होते हैं, तो सबसे पहले crawler के लिए हम बनाते हैं sitemap.xml, चीक है sitemap.xml की definition देख लेते हैं, तो XML sitemap is a file that lists a website's important pages, देखिए हम ये भी नही बैसे तो आगे और सारी वीडियो में मैं बात करूंगी कि कैसे हम crawler को रोकेंगे किसी एक particular web page को crawl करने से, लेकिन जब site map हम generate करते हैं, तो उसमें से कुछ जो ऐसे unimportant pages होता है, वो आप हटा भी सकते हैं, इंक्लूड करते हैं, तो भी उसका कोई आपको नुकसान नहीं होग क्योंकि मैं आपको ऐसे कुछ तरीके बताऊंगी जिससे आप किसी particular page को crawl होने से रोक सकते हैं, तो basically website के जो important pages है, उनकी list होती है यहाँ पर कि यह page हमारी website पर available है, जिसको crawler को crawl करना है, तो यह क्यों ही use किया जाता है, जिससे कि search engine के crawlers है, crawler क्या है, एक boat है, तो वो crawler क्य कर सके, उन सभी को crawl कर सके, they can crawl them all, और इसके लिए basically क्यों use होता है, जिससे कि search engine आपकी website के structure को समझ जाए कि कौन सा page कहा है, किस page को हमें, किस priority पर rank करना है, यह सारी चीज़े भी हम sitemap में include कर सकते हैं, तो यह होता है sitemap.xml, आप चलिए देख लेए है, sitemap.xml, आप किसी website का कैसे check कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, देखी, जिस भी website का आप check करना चाहते है, कि इसका sitemap है या नहीं है, तो कैसा है, basically आप यह भी देख लेंगे कि किस तरह से देखता है, तो आपको यह URL जो है, यहाँ पर complete URL यहाँ पर लिखना है, domain name का, क्योंकि sitemap पूरी website का बनेगा, ना कि किसी एक webpage का, तो इसलिए आप homepage पर जाहिए, main domain name लिखिए, उसके बाद मैं आपको इस तरह से, flash लिखके आपको type करना है, sitemap.examl, चीक है, यह आपको simply आपको type करना है, और आपको click करना है, enter ठीक है, wasqubtech.com slash करके, मैंने sitemap.examl type किया, त तो देखिए, इस page पर थोड़ा सापको लगता है कि कोटिंग है, लिकिन आप इसको थोड़ा से समझेगे, आपको easily जमन में आ जाएगा, यह देखिए, सबसे पहला तो मेरा homepage आगया, homepage की priority मेरा को number one पर रखनी है, क्योंकि homepage पर ही सबसे पहले crawler आएगा, अब यह प्राइ development company वाला, तो यह देखिए, पूरे list बनी हुई है, यहाँ पर यह सारे links है, यह सारे जो यहाँ पर attached रहने, यह क्या है, लिंक है, आप कोई भी यहाँ से link इसको इस तरह से copy करके, और यहाँ पर paste करके देख सकते हैं, यह as it is, यही page open हो जाएगा, यह देखिए, यह interview question वाल जिनको हम crawl कराना चाते हैं, और यहाँ पर even priority भी दी हुई है, कि किस priority में इसको crawling इसकी होने चाहिए, ओके, यह देखिए, यह है हमारा site map, अब यहाँ पर एक सवाल आता है, कि अगर मैं यही site map मेरी audience के सामने रग दू, क्या मेरी audience के लिए यह visible होगा, क्या आपको लगता ह यह site map देखके मेरी website को अच्छे से navigate कर लेगा, मैं boat की बात नहीं कर रही, crawler तो क्या है, crawler तो एक bot है, वो तो समझ जाएगा इस language को, लेकिन क्या audience समझ पाएगी, आप मुझे बदाई, आप वेब साइट पर आते हैं, आपको इस तरह का map दिखता है, क्या आपके लिए य एक ऐसी list होती है, जो की use होती है audience के लिए, इसके बारे में भी देख लेते हैं, same ही definition इसकी होगी, it has the links of all the main pages of the website, and इसका basically main aim क्या होता है, it helps the user to find the desired section और page on a website, क्या है, कि एक website पर desired section, बदद जिस पर वो जाना चाहते हैं, जिस पर वो navigate करना चाहते हैं, वो उनको section वो page व sitemap.stml, और crawler के लिए होता है sitemap.xml, I hope दोनों का difference आपको clear हुआ होगा, आप चलिए sitemap.stml का भी example देख लेते हैं, तो देखें, सबसे पहले मैं आपको यह बता दे दूँ कि जो बहुत बड़ी websites होती है, यानि जिन पर काफी जादा pages होते हैं, काफी जादा traffic भी जिन आपको इनकी ज़रुरत नहीं है, लेकिन अगर आपकी बड़ी website है, बड़ा project है, especially e-commerce website है, तो आपको definitely sitemap यूज करना चाहिए, तो आपको definitely sitemap यूज करना चाहिए, तो आप देखें यह मैंने ministry of home affairs की site यहां पर open किये, यहां पर आप देखेंगे, यहां पर आप देखे पर मैं click करूँगी, इस page पर click करूँगी, नया है, यहां पर page open हो जाएगा, चीक है, उसके अलावा अगर मुझे meet the secretary, home secretary के बारे में जाना है, मुझे अगर इसके central police organization के बारे में जाना है, तो मैं इस पर click कर सकती हूँ, उसके लवा press release के बारे में जाना है, तो मुझे पत experience है, ultimately बहुत अच्छा हो जाए, चीक है, क्योंकि ranking पर लाना बड़ी बात है, लेकिन उससे भी बड़ी बात है कि आपकी audience को retain करना अपनी website पर, तो sitemaps क्या help करेंगे, कि आपकी audience का retention बढ़ाएंगे, okay, so यह देखे, यह सारी यहां पर list available है, वैसे ही, जैसे मैं आपको पह पर sitemap.stml लगा हुआ है, comment section में मुझे बताईगे का, okay, so I hope थोड़ा सापका idea clear हुआ होगा कि sitemap.xml, sitemap.stml, क्या होते हैं, और basically हम इनको use क्यों करते हैं. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप sitemap.xml जनरेट करके उसे सब्मिट कर सकते हैं अपने सर्च एंचन को, and इससे पहले वाली वीडियो में हमने समझा था कि साइट मैप क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, जहां पर हमने sitemap.xml, as well as हमने sitemap. .html की भी बात की थी, तो आज की वीडियो में हम sitemap.xml स्पेशली समझने वाले हैं, प्रैक्टिकल यह पूरी वीडियो रहने वाली है, तो अगर आपको और इंफरमेशन चाहिए साइट माप की बारे में, तो आप इससे पहले वाली वाली जो वीडियो ती उसको देख सक करते हैं, तो आज की वीडियो में sitemap की बात हो रही है, और sitemap में sitemap.xml, लास्ट वीडियो में मैं आपको बता चुकी थी कैसे आप किसी भी website का sitemap, देख सकते हैं, तो दुबारा से एक लिए लेते हैं, तो not just wskubtech, आप किसी भी website का wskubtech, मता उसका domain name लिखकर, और के अलावा मैं, दो वेज आपको बताने वाली हूँ, sitemap submit करने की, पहला तरीका हम cpanel का use लेंगे, दूसरे तरीके में मैं आपको WordPress के अगर कोई website है, तो उस पर कैसे आप sitemap generate कर सकते हैं, तो यह मैं आपको बताने वाली हूँ, एक और easy तरीका होता है sitemap submit करने का, वो है Google Search Console के true, तो उसके लिए जब Google Search Console की बात मैं करूँगी, तब मैं आपको बताऊंगी, कि sitemap आप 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 कैसे submit कर सकते हैं, तो आज हम cpanel के true, और as well as हम WordPress की website पर कैसे आप sitemap generate कर सकते हैं, यह सीखेंगे, तो सबसे पहले बात करते हैं non WordPress website की, कि उसके लिए हम कैसे sitemap generate क सकते हैं, तो इसके लिए simply आपको Google पर टाइप करना है sitemap.xml, जैसे ही आप टाइप करेंगे यह जो पहली site खुल रही है, that is www.xml.sitemaps.com, इस पर करना है आपको क्लिक, चीक है, xml-sitemaps.com यह बरिक लिए टाइप कर सकते हैं नहीं, तो जब आप टाइप करेंगे sitemap generator य .com यह website अगई, अब यहां पर यह जन्रेट आप कर सकते हैं, इसके लिए simply आपको सिर्फ उर्ल चाहिए, कोई भी website हो, कोई भी, आप उसको यहां पर URL उसका copy कर सकते हैं, इसके लिए आपको कुछ स्पेशल एक्सेस की ज़रत नहीं है, URL कोपी करके, मताब में डोमें नेम क URL आपको यहां पुट करना है, और इस पर क्लिक कर देना है, स्टार्ट, अब जाजी आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे कि यहां पर आपका यह टाइम चल रहा है, और आपका साइट माप जन्रेट होना शुरू हो गया, कुछ ही यहां पर एक मिनिट से भी कम लगता है, यूजूली तो, लेकिन साइट बड़ी है, तो थोड़ा सा टाइम जादा लग सकता है, और यहां पर साइट माप जो है, तो इस टाम को होने देते हैं, यह देखेंगे, तो यहां पर साइट माप जो है, कम्पलीट हो चुका है, टोटल 410 यहां पर इरों ने स्कान किया है, जिसमें साइट 400 को अड़ कर दिया, अब जो 10 पेज़ थे, वो क्यों नहीं अड़ हुए, तो इसका जवाब आपको मिलेगा, रोबोट्स.txt वाली वीडियो में, तो वैसे सस्पेंस नहीं रखती, मतला बदा देती हूँ, यहां पर 10 ऐसे पेज़ जिनको WS कि उक्टेक ने ही रोका हुआ है, कि इसको क्रॉल नहीं कराना है, तो वो साइट माप में भी अड़ नहीं होंगे, यह अटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है, तो अब यहां पर आप देखेंगे, तो वीव साइट माप डीटेल्स पर आपको करना है, क्लिक, तो देखें, यहां पर यह साइट माप की डीटेल्स आगी है, यह आप देखेंगे, यहां पर यह पर यह प्रायटी भी ऑटोमेटिकली इसने जनरेट कर दी है, तो यह देखें, अब आपको क्या करना है, सिंपल से स्टेप की, इसको यहां से करना है, डाउनलोड, अब यह हमारा जो से आप इसको अपलोड कर सकते है, अब यहां पर आपको करना है, स्क्रोल डाउन, जाना है, यह देखें, फाइल मैनेजर पर, यह फाइल मैनेजर पर हम आ चुके है, फाइल मैनेजर पर पब्लिक स्टेमल, आपको इसको करना है, अब आप सी पानल पर आपको जाना है, तो अब यहाँ पर आपको जो आपकी फाइल थी that is sitemap.xml उसको upload कर देना है upload करने के लिए यह देखिए यहाँ पर आपको एक option दिख रहा है that is upload ठीक है upload पर हम click करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी वो file select करनी है ठीक है तो इस function का use जो है हम और भी आने वाली videos में लेंगे तो आप ध्यान रखें किस तरह से हमने यह step follow किया है तो यहाँ पर आपको file select करनी है download में जाएंगे तो यह देखिए sitemap वाली file है इसको यहाँ पर मैं open कर दूंगी तो देखिए sitemap.xml यहाँ पर download यहाँ पर हो चुका है यहाँ पर एक यह है क्योंकि already इसमें .xml हो सकता है तो उसको आप override कर दीजे यहाँ उसको replace करके यह वाली file लगा दीजे यह करने के बाद में यह file हो चुकी है upload तो अब आपको go back to home वापस आ जाना है तो यह आप देखेंगे इसी file में यानि public html में आप देखेंगे तो यह देखिए sitemap2 यह जो मैंना भी नाम दिया था अब ही आगया sitemap.xml तो हमारा जो sitemap था वो अच्छे से successfully यहाँ पर upload हो चुका है अब यह तो हमने बात की एक ऐसी website की जिसकी cpanel की information आपके पास हो लेकिन अभी इतनी तेजी से technologies change हो रही है तो ऐसे case में जरूरी नहीं है कि आपके पास cpanel का access होगा या फिर आपके पा developer को एक बार guide कर सकते हैं अपनी SEO report में लिख सकते हैं लेकिन आज की होता है कि developer के end से ही sitemap add होता है लेकिन जितना आपके हाथ में वो मैं आपको बता चुकी हो तो यह तो हो गया कि जो non wordpress वाली website थी अब चलिए कि wordpress में तो बहुत ही जादा easy wordpress में तो आपको sitemap generate करने की इस तरह से बहुत ही easily आप इसको use कीजेगा वैसे cpanel की other videos में लेकर आऊंगी आपके लिए जिसमें detail में हम cpanel के सारे functions को समझेंगे तो यहां पर यह सिंपल सा है कि आपको simply file folder में चाना है उसके बाद में आपको public estimate में जाना है public estimate में आपकी जो file है sitemap.xml इसको upload कर देना simply हो गया है आप वापिस आप होम पर आ सकते हैं और वापिस भी आप इसको check कर सकते हैं तो जो आप हमारी website है उसका domain name लिखकर आप slash उसका sitemap.xml लिखकर आपको चेक भी कर सकते हैं कि आपने जो site map लगाया है क्या वो upload हो गया या नहीं कि चलिए वर्डप्रेस पर भी जल अब यहां पर आपको करना क्या है कि simply सबसे वाले है आपको एक plugin इंस्टॉल करना है और उस plugin का नाम है Yoast. Yoast SEO आपको कर लेना है install map को दिखा देते हूं किस तरह से किया है already यहां पर installed है तो आप देख सकते हैं plugin में आपको एक पर डशबूर दिखा देती हूं वैसे अगर WordPress इसकी website यूज कर रहे हो और Yoast SEO डाउनलोड नहीं किया ऐसा बहुत ही कम cases होंगे तो यह देखिए आप देख सकते हैं आपर यह देखिए यह Yoast SEO जो है यहां पर यह downloaded है चीक है इसे तोर से जूम कर देती हूं जिससे आप बेटर तरीक से देख पाएं यूस्ट में आपको जाना है जन्रल पर चीक है यह यूस्ट में जायेंगे हम जन्रल पर जाने के बाद देखिए यह पर काफी सारे आप स्क्रोल डाउन करेंगे तो यह पर options जाएंगे जिसमें कि जाना है फीचुर चिंदे के तो यह तो यह तो यहरा पर आपको उन्रल मिलेगा इसको सीरफ और ॽ। चिक हैlico साइट में कर तेख अगर कस्टमाइज साइट तो उसके लिए जैसे मन आपको जनरेटर बताया वैसा कर सकते हैं लेकिन अभी जिसान बताया डिफर distinction technologies market में आ चुकी है तो उसके according जादा तर जो site map creation का काम होता है तो डवलपर का होता है चीक है तो यह XML site maps है इसको बस on करने के बाद आपको click कर देना है save changes पर तो आप देखेंगे कि आपकी website पर site map create हो जाएगा आप चाहें तो वापस कैसे इसको verify करेंगे मैं बता चुकी हूँ आपकी domain name लिखके www.website.com लगाके slash लगाके sitemaps.xml टाइप कर लिजेगा और आपको पता चल जाएगा कि आपकी website पर site map एड हुआ है या नहीं ची के ची यह करने के बाद save changes कर देंगे और वापिस आप अपने काम पर आजाएंगे तो यह नहीं कि बहुत ही सिंपल तरीके से हमने समझा साइट मैप को साइट मैप क्यों जरूरी है और लेडी की बात कर चुके है साइट मैप साइट और वर्ट्रेस वेबसाइट पर किस साइट मैप होना चाहिए जिससे की वह बेटर नविगेशन कर पाया हमारी वेबसाइट का और इसी लिए हम हमारे विजिटर के लिए प्रोवाइट कर वाते हैं STML साइट मैप तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइट मैप.STML की साइट मैप.XML जो की मिल जाएगी आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइट मैप.STML की जो की होता है हमारी ओडियन्स के लिए अभी तक हमने क्रॉलर को साइट में प्रोवाइट कर वाया और उसका में मोटिव यही था कि जई से उसका निविगेशन पतर हो पाएगे तो जब हमारी ओडियन्स हमारी विबसाइट पर आएगी और हमारी वेबसाइट मान लिजे बहुत बड़ी वेबसाइट है तो उस वेबसाइट पर कोई पेज जिस पर वो जाना चाते हैं उनका डेजारेयरेबल पेज उनसे रहना जाए, miss ना हो जाए, उनको हो सकता है, उनको कोई confusion ना हो जाए, तो इसी के लिए हम उन्हें भी एक साइट मैप प्रोवाइड करवाते हैं, जो कि audience के experience को और भी जादा बेटर करता है, और जैसा मैं हमेशा बोलती हूं कि 2022 में आपको SEO करना है तो एक चीज पर ध्यान दो और वो है आपकी audience, चीजए है, so audience में ध्यान देना है, audience के experience बेटर करना है, तो इसलिए हम साइट मैप उनको प्रोवाइड करवाते हैं, साइट मैप क्या होता है, अल्रेडी बात कर चुके हैं, कितने टाइप क्यो होते हैं, तो ये वीडियो नहीं देखी, description box से playlist का link उठालो, सारी वीडियो देखो एक से एक, मतब स्टार्टिंग से लेकर एंटर वीडियो देखो सारी, चीक है, so sitemap.stml, सबसे पहले कुछ examples देख लेते हैं, फिर चलते हैं, हम इसको generate करने के लिए, देखें जैसे ये एक website है, this is ministry of home affairs, that is mha.gov.n, आप देखें काफी ये बड़ी website है आप देखेंगे, तो about us में ही इनके बहुत सारे pages है, media में काफी सारे pages है, उसके लावर divisions of mha में काफी है, services में काफी है, documents में काफी है, बहुत सारे pages है इस website पर, तो इसलिए जब हमने, तो obvious है बात है कि इतनी बड़ी जो अगर कोई website है, तो उसमें हमें definitely ज़रूरी होता ह है, crawler को site map provide करवाना, तो यह चीज़ हम audience के लिए क्यों नहीं कर सकते है, बहुत सारे pages है, हर एक clickable link है, सारी चीज़ें यह clickable है, तो इनको भी बहुत साथ होता है, कि हम site map provide करवा है हमारी audience को, जिस audience का experience हो रहे है, अब देखिए, इन्होंने यहाँ पर scroll up करेंगे, तो site map क scroll down करेंगे, बहुत सारे आपको यहाँ पर pages, मतलब जितने भी links यहाँ पर attached हैं, इस website पर, वो यहाँ पर आ जाएंगे और काफी systematic तरीके से, और not just the pages, site map.html के सबसे अची बाब यह होती है, कि सिर्फ pages के ही link आप attach नहीं कर सकते हैं, बलकि एक page पर अगर आपके 4-5 post हैं, for example, मेरी food recipe से related website है, तो मेरी एक page पर, अगर 2-3 recipes attached हैं, तो वो भी मैं 2-3 recipes भी site map पर attach कर सकते हूं, तो यह आप देख सकते हैं, यह एक example है, उसके अलावा flip card पर भी, जो कि काफी e-commerce website है, वैसे जो आपकी website में categories होती है, वो कहीं ना कहीं, एक तरह से sitemap.html का ही काम करती है ठीक है, लेकिन flip card ने एक अलग से भी site map दे रखा है, यह देखिए, मैं आपको बता देती हूं, last में, यह देखिए, यहाँ पर, यह site map है इनका, अब सवाल आता है, कि site map.html किस-को use करना चाहिए, देखिए, यह suggestion है, कि अगर आपकी website काफी बड़ी है, काफी बड़ी से म website, तो ऐसे case में आपको site map create करना चाहिए, अगर आपके पास multiple categories है, multiple categories में भी बहुत सारे pages है, तो आपको definitely एक site map.html create करना चाहिए, जिसके आपकी audience को एक particular page मिल जाए, जहां पर different different links आपके available हैं, और वहां से वो अपनी desirable page पर जा सके, अब site map.html, देखिए, wordpress पर तो मैं आ आपको site map.html की जोरत है, क्योंकि website आपकी काफी बड़ी है, काफी confusing है, और इस पर एक site map.html होना चाहिए, जिससे आपका user experience उद रहे, तो ऐसे में common practice क्या है, कि site map.html का एक अलग से different page बनेगा, वो आपकी website पर add होगा, और उस website पर एक तरह से जैसे हम internal linking करते हैं, वैसे ह आपके सारे pages के links आजाएंगे, ये common practice इस तरह से होती है, मैं आपको wordpress पर बता देती हूँ, कैसे अगर आपके पास wordpress की website है, तो कैसे आप खुद बहुत ही असानी से wordpress पर site map.html लगा सकते हैं, तो इसके लिए मापको suggest करूँगी, कि wordpress पर जाएए और एक page attach कीजिए, ज आप चाहें तो कुछ और creative भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि उस page का नाम आपको site map ही रखना है, लेकिन ऐसा नाम हो, जिससे आपके audience को समझ में आ जाए, कि ये वो page है, जहां पर मेरको इस website के सारे web pages के links मिल जाएंगे, जैसे आप navigation through the website, या फिर navigation, या फिर आप site map, कु publish, ठीक है जी, publish एक बार हो गया है, और अब आपको एक plugin इंस्टॉल करना है, plugin का जो है नाम मैं आपको बता देती हूँ, देखे, plugin का नाम है simple site map, ये मैंने plugin इंस्टॉल किया है, this is by David Guyer, ठीक है, जो नाम याद रखेगा, और जो इसके, जो डबलपर है, उनका भी नाम या ठीक है, वैसे, जो, वैसे, जो, वैसे, जो, वैसे, जो, जो है, उससे भी, आप site map, create कर सकते हैं, लेकिन, अभी मुझे फिलाल, कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, उसमें, तो, इसी लिए, मैंने, simple site map, plugin, install किया है, तो, आप, try कर सकते है, all in one, में भी, as well as, आप, ये वाला, plugin भी, install कर सकते है, ये plugin, install करने के बाद, आपको जाना है, उस page पर, जो, भी, हमने, create किया है, तो, मैं चली जाती हूँ, site map वाले page पर, तो, देखिए, जैसे, ये page है, इसको, अब आपको करना है, edit, जब आप page, add करें, तब भी, आप ये, सेम चीज कर सकते हैं, लेकिन, अब यहाँ पर, जैसे, आपने, edit किया, तो, अब आपको, यहाँ पर, आपका, side map, add करना है, इसके लिए, ये, जो, add वाले section है, इस पर, आपको करना है, click, और, यहाँ पर, आपको, type करना है, site map, जैसे, आप, site map, type करेंगे, यहाँ पर, AI, SEO, का भी, HTML, site map, आरहा है, simple, site map, जो, क जितने भी, आपके, pages, ते, वो, यहाँ पर, आगये है, आप, अपने, according, इसको, remove, और, attach, कर सकते है, जी, यह, सारे, जो, आपके, pages, उनके, link, यहाँ पर, आ चुके है, और, मैं, इस, page, को, आप, अपने, according, जो, है, इसको, change, कर सकते हो, अगर, आप, simple, नी, चाहते, तो, आप, group, भी, यहाँ पर, create, कर सकते हो, और, काफी, अच्छा, effective, side map, आप, बना सकते हो, इसको, हम, update, कर देंगे, इसको, आप, अपने, according, कस्टमाइज, भी, कर सकते हो, ठीके, जी, यह, हो, गया, तो, अब, मैं, page, बार, एक बार, चली, चाती हूँ, और, आपको, दिखा पेज है, आप इसको, इधर, header, पर भी, लगा सकते हो, आप चाहें, तो, इसको, अपने, फोटर में, भी, आइड कर सकते हो, वो, आपकी मर्जी है, आपको इस तरीके का एक साइट मैप चाहिए, अगर आपने किसी दूसरी वेबसाइट पर कोई अच्छा साइट मैप देखा हो, तो, आप अपने डवलोपर के साथ वो शेर कर सकते हैं, और कुछ उस तरीके का आप बनवा सकते हैं, आपकी वेबसाइट पर कुछ पेज़ ऐसे होंगे, जिन पर आप चाहते हैं कि गूगल का या फिर किसी भी सर्च एंजन का क्रॉलर क्रॉलिंग ना करें, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस तरीके की, उस फाइल की, जिसकी वज़े से आप क्रॉलर्स को बता सकते हैं कि ये हमारा पेज क्रॉल नहीं करना है, ये पेज क्रॉल करना है, और उस तरीके का नाम है robots.txt फाइल, तो ये क्या होता है, कैसे हम इसको generate क नाम थोड़ा सा सुनने में difficult लगता है, लेकिन बहुत easy चीज है, आज की वीडियो देख लो, दुबारा कभी नहीं भूलोगे कि robots.txt क्या होता है, कैसे generate करते हैं, बहुत ही simple चीज है, simple साथ जैसे मैंने भी आपको बताया, हमारी website पर जरूर कुछ ऐसे pages होंगे, जो हम च credit card, debit card information भी है, जो हम internet banking करते हैं, उसकी details भी है, तो ये सारे pages मेरे लिए, तो मेरे private information है, मेरी personal information है, जो bank owner है, यानि जो website owner है, उसके लिए भी वह confidential information है, लेकिन crawler, जो की एक boat है, यानि एक robot है, crawler के लिए सिर्फ और सिर्फ ये एक information है, ये एक page है, जहां पर कुछ information पढ़ी या हमारी user की, या कर में कुछ ऐसे pages, जहां पर कुछ ऐसी detail है, जो ना हम rank करवाना चाहते हैं, ना हम index करवाना चाहते हैं, तो पहला step जो है हमारी search engine की working का crawling, तो crawling पर ही हम उसे रोखना चाहते हैं, कि आप इसकी crawling ही मत कीजी, क्योंकि ना इसकी indexing की जरुरत है, ना इसकी ranking की जरुरत है, तो कुछ ऐसे pages, जिन पर आप चाहते हैं कि crawling ना हो, आपका search engine का crawler आए, वो उस page पर ना जाए, उस page को ना पड़े, तो इसके लिए हम उसको add कर देते हैं, हमारी robots.txt file में, आप उसका format कैसा होता है, कैसे उसको create करते हैं, कैसे generate करते हैं, चलिए देखते है अगर आपको किसी भी website की robots.txt file लेखने हैं, तो simply आपको क्या कर टाइप करना है, आपको टाइप करना है, जैसे हम sitemap.examl टाइप कर रहे थे, वैसे ही आपको यहां पर slash लागा कर टाइप करना है, robots.txt file, txt एक extension होता है, और robots file, यह जो file होती है, जहां पर हम crawling, stop करवाते हैं, control करते हैं, यह file.txt format में होती है, तो यह बात आप याद रखिएगा, ठीक है, simply से हमें यह type करना है, आप देखिए, यहां पर यह कुछ एक pages की list खुल जाएगी, देखने में थोड़ा सा coding लग रहा है, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं है, बहुत easy चीज है, देखिए, अब यह देखो, यहां पर यह जो आ रहा है, generated by small SEO tools, इसको एक बार ignore करते हैं, तो यह काम कर लेता है, मैं इसको copy कर लेती हूँ, नोट पैड पर मैं इसको लिखके आपको बता देती हूँ, कि यह आखिर है क्या, अब यह देखिए, इसको मैं एक बार हटा देती हूँ, क्य होता है हमारी इस file में, user-agent, colon, colon के बाद में आपका app stack आजाएगा, चीक है, यह इस तरह से यह compulsory है, इसी से ही हमारी robots.txt file होती है, यह शुरू होती है, उसके बाद में disallow, अब disallow का मतलब क्या है, कि इस page को मैं allow नहीं कर रही हूँ, कि Google का यह किसी भी search engine का crawler आए और इस पर्मा लेंक है, जो आपका, जैसे मान लीजिए, कोई भी page में ने open किया, जैसे for example, wsqbtik का यह वाला, placed students वाला, जो page है, यह मैंने open किया, और मैं चाहती हूँ कि यह page जो है, यह crawl ना करे Google, चीक है, तो मैं इसको क्या करूंगी, simply, इसका, यह जो मैं पार्ट हटा देती हू and this, यह वाला पार्ट, मतलब यह wsqbtik.com, यह तो domain name आ गया, उसके बाद में जो हमारा slug है, extension है, जो हमारा permalink है, उसको मैं कर लेती हूँ, copy, और यह जो मेरी file है, यहाँ पर मैं कर देती हूँ, paste, चीक है, अब यहाँ पर यह जो our play students वाला page है, मेरा wsqbtik का, यह crawl नहीं file में add करके बता रही हूँ, इसको हमें upload भी करना होता है, यह आपने कर दिया, उसके बाद में यह देखे, यह एक page है, उसके अलावा यह देखिए, यह थोड़ा सा गलत दिखा हुआ है, मैं इसको छीक कर देती हूँ, okay, यह देखिए, तो यह यहाँ पर, यह यह यहाँ प for example, about us वाला जो page है, मैं उसको crawling कराना चाहती तो, तो इसका सिर्फ और सिर्फ extension में यहाँ पर लिख दूँगी, okay, तो यह आपको करना है, अब यहाँ पर, एक और यहाँ पर, एक element आ जाएगा, that is, allow, okay, इस तरह से allow, अब यहाँ पर सवाल आता है, देखिए, हम site map में, जो page को crawl नहीं करना, हमने उसे बता दिया, लेकिन, जब वो पूरे घर को, यानि पूरी website को crawl करने आएगा, तो ऐसे कौन से वो pages होंगे, जिन पर हम बोलेंगे, कि आप इनको allow कीजिए, वो देख लीजएगा, ठीके, एक बार, तो देखिए, इसके लिए मैं बहुत ही simple सा example ले men clothing को तो मैंने कर दिया, लेकिन men clothing के अंदर ही एक ऐसी page था, जो मैं चाहती हूँ, कि वो तो जरूरी है, कि वो allow हो, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगे, जिसे men clothing मैंने कर दिया, देखिए, men clothing को अगर आपने disallow कर दिया, तो ऐसे जितने भी pages हैं, जो कि men clothing से attached है, या फिर directly men men clothing की categories में आते हैं, तो वो सब पर भी crawler नहीं जाएगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि ठीक है, men clothing को आप यहाँ पर disallow कर दो, crawl मत करो, लेकिन men clothing में ही, जैसे t-shirt वाला, जो page है, t-shirt वाला, उसको मैं चाहती हूँ कि वो crawl हो, अब देखिए, men clothing को अगर मैंने कर दिया, disallow, तो men clothing से attached, मतरब इस category में जितने भी हमारे pages आजएंगे, जो भी ऐसे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ जिसका link men clothing पर ही डला हूँ है, वो सारे pages मेरे क्या हो जाएंगे, वो भी disallow हो जाएंगे, लेकिन ऐसा मैं नहीं चाहती, मैं men clothing को करना चाहती हूँ disallow, लेकिन जो इसके अंदर जो एक t-shirt वाला page है, उसको मैं allow करना चाहती हूँ, वैसे ही men clothing में जो shirts वाला page है, उसको मैं allow करना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर allow लिखूँगे, I hope थोरा सा idea clear हुआ होगा, वैसे usually, usually मतलब, मेरा मतलब है 90% time, जो हमारी robots.txt file होती ह कि उसमें disallow वाले ही हम slugs add करते हैं, लेकिन अगर मान लीजे कुछ ऐसा exception है, जैसे मैं अभी आपको example बताया, कि एक page आपको disallow करना है, लेकिन उस पर कुछ links added है, उस pages पर, और ऐसे कुछ links है, जो कि उसी page पर added है, पूरी website पर, तो ऐसे में crawler आगे भी नहीं चाहेगा, त तो ये अब हमें, हमारी website पर जितने भी जो pages हैं, उनमें से जिनको भी हम crawling, जिनकी नहीं करवाना चाहते हैं, उनको हम यहाँ पर इस तरह से add कर देंगे, देखिए, एक चीज याद रखिएगा, user, hyphen, agent, colon, और then ये star, ये आपको ज़रूर लिखना है, अब यहाँ पर यह सबना हुआ है, इसको बोला जाता है, Asterisk, Asterisk हम तब बनाते हैं, जब हमारे यहाँ पर नाम पिक्स नहीं है, अब देखिए, यह जो जगा है, यहाँ पर बेसिकली आएगा वो बोट जिसके लिए आप यह crawling बन करना चाहते हो, जैसे Google का सर्च एंजिन है, तो Google का बोट तो यह स्टार लगा के, यानि एक Asterisk लगा के, हमने यह बता दिया, कि चाहे कोई बोट हो, आपको यह पेच को क्रॉल करना अलाओड नहीं है, आपको हमने यह डिसलाओ कर रखें, लेकिन अगर आप चाहते हैं, कि भाई, गूगल के लिए तो यह फ्री है, गूगल भली क् कर सकते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली जो याहू का बोट है, वो इसको क्रॉल नहीं कर पाएगा, इसलिए यहाँ पर मैंने याहू बोट लिग दिया, लेकिन 99% ऐसे ही केसिस होते हैं, जिसमें हम सारे सर्च इंजिन को डिसलाओ करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर हमें Asterisk लग नहीं सर्च इंजिन काई वोट्स हो, कई जो ऐसे आपके प्लगिंस होते हैं, एक्स्टेंशन होते हैं, जैसे सेमरश के बारे में आपने सुना होगा, तो यह एक्स्टेंशन भी आपकी वेबसाइट को क्रॉलिंक करते हैं, तो उसको भी रोकने के लिए, जैसे सेमरश नोटपैड में भी कर सकते हो, मैंने नोटपैड नोमली जो आपका डेक्स्टॉप का है, वो यूज लिया है, अब इसको क्लिक करना है, सेव एज पर, चीक है, सेव एज जब हम करेंगे, तो देखिए, यहां पर हमें क्या नाम डाला है, हमें डालना है, यहां पर नाम और अब देखिए, मैं इसको एक बर फाइल को आपकी ओपन करके दिखा देती हूं, तो यह देखिए, यह जो हमारी फाइल थी, यहां पर सेव हो चुकी है, अब सबसे पहले तो नौन वर्डप्रेस विबसाइट देख लेता है, फिर मैं आपको वर्डप्रेस की क्लिक करना है, यहां पर अब करनी के बाद में करनी है, और खालो लेकिन यह धूरी फाइल है, इसको घते इसको अप्ष्क हम पने खाली है, तो आपको उष्ज़का अगर पहली और आ पे फाइल और रहे हैं तो यह नई यह उप्छन्य आप engineer में पर जोगत। आपलोड के यह upload हो चुका है, यह upload करने के बाद मैं go back to home आ जाएगा और आप देखेंगे, तो यह देखेंगे, यहाँ पर यह robots.txt फाइल लग गई है और आज यह 7.24, सेम टाइम पर यहाँ पर upload हो चुकी है अब इसको एक बार चेक कर लेते हैं तो यह देखेंगे, यहाँ पर जो मैंने भी लगाया है आप देखेंगे, तो मैंने क्या टाइप किया है gyanum.com, जो मेरी website का domain name था उसके बाद में slash लगा के robots.txt देखा, तो यह देखेंगे, पूरी हमारे पर लिस्ट आ गई है जो हमने upload की थी, as it is, ठीक है तो बहुत ही आसानी से आप robots.txt file add कर सकते हो इसके फायदे हमने देख लिए एक चीज़ याद रखना है, यह robots.txt होता है यह बहुत बार मैं भी गलती करती थी अपने टाइम में तो आप ना करें, इसलिए मैं आपको पहली बता रही हूँ तो नौन वर्डप्रेस का मैं आपको टुटोरियन दे दिया है लेकिन देखिए अभी बहुत सारी ऐसी टिकनोलोजीजीज है जहाँ पर cPanel आपको नहीं मिलेगा जैसे WPS website की मैं आगर बात करूँ तो ऐसे मैं आपको यह फायल बना के चलिए वर्डप्रेस पर चल लेते हैं तो यह देखिए हम आ चुके हैं वर्डप्रेस पर तो बहुत एजी है मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आप WordPress की पर आपकी website है तो SEO बहुत ही ज़ादा easy हो जाता है कुछ इसमें functions जो काफी ज़ादा easy हो जाता है लेकिन देखिए मैं आपको कुछ चीज़ना suggest करूँगी WordPress ना इसलिए इतना ज़ादा popular नहीं है मतब इतने ज़ादा लोग इसको use नहीं करते हैं इसलिए से क्योंकि बड़ी-बड़ी website इस पर नहीं वनती क्योंकि इसमें ना बहुत ज़ादा security का डर रहता है तो इसलिए मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी चीज़ना suggest करूँगी कि जो जो plugins मैं आपको बता रही हूँ ना या पिल कोई जो authorized बहुत अच्छे plugins है जो की काफी टाइम से market में है तो यही आप यूस कीजिए कोई भी ऐसा वैसा plugins इंस्टॉल मत कीजिए ठीक है यह मेरी एक चोटी सी suggestion रहेगा बाकी तो आपकी मर्जी है मानना तो यहाँ पर मैं जो plugin यूस कर रही हूँ वह पर आपका डिरेक्टरी पाथ यानि आपका जो पर्मा लेंक है वह यहाँ पर आड करना है जैसी आप करेंगे अब उसको अलाव करना है या डिसलाव करना है मतलब आपको यह पूरा code भी लिखने की जरुरत नहीं होगी आप इसको अलाव और डिसलाव कर सकते हो अपने according चीक है यह करने के बाद मैं आप कर देंगे save changes ठीक है example मैं आपको दे देती हूँ चलिए जी यह डबले स्क्रिप्टेक का कोई भी page मैं open कर लेती हूँ और इसका slug हम कर लेते हैं copy ओके जी और कौन सा user agent होना चाहिए तो आप अपने according यहाँ पर लिख सकते हैं कि जैसे मैं yahoo vote को करना चाहती हूँ ओके तो यह yahoo code के लिए क्या हो जाएगा तो आप अपने according इसको देख सकते हो लेकिन मैं यहाँ पर सारे search engines के लिए लगा रही हूँ जब हमारे किसी एक web page के एक से जादा urls create हो जाते हैं या फिर मैं कहूँ एक ही web page के duplicate web pages create हो जाते हैं तो इसे हम कहते हैं canonical issue तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि canonical issue क्या होता है और साथी एक web page के एक से जादा urls या फिर मैं कहूँ duplicate URLs कैसे create हो जाता है और canonical issue को ठीक किया जाता है canonical tags से, तो canonical tags कैसे होता है कैसे इसको लगाना है, ये सारी चीज़े हम discuss करेंगे आज की इस एक वीडियो में, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, सो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ये canonical issue होता क्या है, और फिर हम समझेंगे कि आखिर हम इसको सही कैसे कर सकते हैं solve कैसे कर सकते हैं, क्योंकि SEO में तो हम यही करते हैं, कि हर website के issue को solve करते हैं, जिससे की search engine पर उनकी ranking better हो पाई तो obviously अगर search engine पर आप ranking better करोगे, तो उसके लिए आपको चाहिए कि आपकी website पर कोई भी issue ना हो, तो canonical issue क्या है, समझते हैं कि देखे, canonical issue simple सा, अगर बहुत ही simple language में बोलूँ कि search engine आपकी website तक पहुँच रहा है, लेकिन different different URLs से, example लेते हैं, जैसे कि अगर मेरी website है www.wascubetech.com तो www.wascubetech.com भी मेरी website तक पहुचा रहा है search engine को, उसके अलावा www.wascubetech.com भी पहुचा रहा है उसके अलावा www.wascubetech.com भी पहुचा रहा है साथी sdtp non-s, मतब अगर मैं इस नहीं लगाती है, sdtp ही लगाती हूं सिर्फ www.wascubetech.com ऐसे बहुत सारे combinations हैं, जो की मेरी website तक पहुच रहे हैं, अब हमारे लिए तो ये सब सेम है अब हमारे लिए तो ये सारे URLs एक ही चीज़ पर direct हो रहा है, वो है www.wascubetech.com लेकिन search engine इन सभी pages को consider करता है अलग-अलग और इसी चीज़ को हम बोलते हैं canonical issue canonical issue अगर मैं short में बोलूँ तो this is the duplicacy of your URL तो इस duplicacy of URL को ही हटाना ही हमारा main motive है so I hope आपको clear हो गया होगा कि canonical issue क्या है, चलिए आप समझते हैं कि इसको हम remove कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए काम करते हैं, ख्रोम पर चलते हैं अब देखिए मैं आपके सामने कुछ examples ले रही हूँ जैसे सबसे पहले मैं type करती हूँ wscubetech.com चीक है, simply मैंने type किया है wscubetech.com और इसको मैंने open कर दिया दूसरी tab पर चलते हैं यहाँ पर मैं type करती हूँ www.wscubetech तो यहाँ पर मैंने type किया है www.wscubetech.com यह मैंने open कर लिया एक और हम try करते हैं इसमें मैं sttp लगा रही हूँ then लगाती हूँ colon then slash then www.wscubetech.com ठीक है जी तो यहाँ पर मैंने sttps लगाया है colon लगाया है double slash लगाया है then www.wscubetech.com ठीक है so इसको भी मैं कर लेती हूँ open एक और tab मैं open करती हूँ जहाँ पर मैं यह जो मैंने s लगाया है इसको मैं हटा देती हूँ चीक है क्योंकि s हमारा ssl certificate से related है तो मैंने s को हटा दिया है और अब चलिए मैं अपनी यह वाली website खोल लेती हूँ एक काम करते है एक और ट्राइ कर लेते है इसमें मैं सेम sttp रखती हूँ लेकिन यहां से यह जो www है ना इसको हटा देती हूँ मतलब सिंप्ली sttp as slash wscubetech.com और यह open कर लेती हूँ चीक है अब यहां पर आप एक चीज़ नोटिस कीजिए यह मेरा सेम वेबसाइट ओपन हुई यह भी मेरी सेम वेबसाइट ओपन हुई यह भी मेरी सेम वेबसाइट है यह भी यह भी अब यह तो मैंने सिर्फ 5 कंबिनेश्न बनाए लेकिन आप sttp www.ws qugyptic.com sttps www.ws qubtic.com sttps was qubtic.com कितने सारे हम links यहाँ पर combinations हम बना सकते हैं तो मैं चाहे किसी भी combination से यहाँ पर URL में type करूँ लेकिन मेरी website सेम खुलेगी देखिए यह हमारे लिए common understanding है कि whscriptic.com हम type कर रहे हैं भली किसी भी format में करें हमें whscriptic.com दिख रहा है लेकिन जो crawler होता है वो एक boat है वो इन सभी pages को यह जो जितने भी combinations बने है इनको अलग-अलग consider करता है तो ऐसे मैं मैं चाहूंगी कि जब भी कोई भी person भली वो www एड करे चाहे नहीं करे चाहे HTTPS लगाए चाहे HTTPS लगाए या फिर HTTPS कुछ भी ना लगाए तो भी उसे एक ही URL मिले इसके लिए मैं आड करती हूँ एक canonical tag चीक है अब आप एक चीज़ नोटिस कीज़ेगा मैं जैसे ही इस URL पर डबल क्लिक करती हूँ मतब actual URL तो क्या दिख रहा है HTTPS double slash www.wsqbtic.com फर्स्ट वाले को देखते हैं जहां पर मैंने सिफ www.wsqbtic.com टाइप किया था यहां पर भी सेम ही मिल रहा है उसके अलबा दूसरे में भी सेम ही URL ओपन हो रहा है तो मेरा यूजर चाहे कुछ भी टाइप करे उसे एक ही URL मिल रहा है क्योंकि हमने इस पर canonical tag अलगा रखा है अब यह URL कैसे बन सकते हैं तो मैंने आपको एक्जामपल दे दिया कि हमारा यूजर है वो कोई भी चाहे वो सिर्फ डोमेन नेम लिखके या फिर स्टीपेस लगा के या डवल लगा के कैसे भी वो टाइप कर सकता है यह भी हमारी डिफरेंट डिफरेंट पेज़ बना देगा यानि कोई भी मॉइल में वो वेबसाइट खोलेगा तो उसको अच्छी देखेगी लेकिन उसमें क्या प्रॉब्लम आती है कि यहां पर इस तरह से एक एक्स्टेंशन आजाता है एमप आजाता है तो अभी तो वैसे एमप इस पर लगा नहीं हुआ इसलिए आपको कोई पेज ओपन नहीं होगा लेकिन अगर कोई wskubtic.com slash amp भी कई बार हमारा ये एक पेज क्रियेट हो जाता है तो अब Google को मुझे ये डरेक्ट करना है या फिर मैं कहूँ किसी भी सर्च इंजन को मुझे ये डरेक्ट करना है अब जैसे कि मैं wskubtic की बात करूँ तो wskubtic को हमने कौन सा URL सजेस्ट किया हुआ है ये वाला कि जब भी भली कोई www लिखे चाहे नहीं लिखे चाहे कोई stp लगाए stps लगाए कोई फर्क नहीं पढ़ता आप ये URL को ही consider करोगे उन्हें यही URL ओपन करके दोगे उसके अलावा हमारे वेब पेज की जो इंडेक्सिंग करोगे वो भी इसी URL की करोगे अब यह हमने कैसे बताया है यह हमने बताया है canonical tag लगा के canonical tag कैसा लगता है चलिए देख लेते हैं इसके चलते हैं source code में control u अब यहाँ पर canonical tag जो होता है वो हमारी website के head section में लगता है औरड़ी हम head section की बात कर चुके है तो head section में लगता है तो आप simply यहाँ पर जाकर ढून भी सकते हो अगर आपको यह देखिए यह रहा हमारा canonical tag अगर आपको यहाँ पर बड़ी website है काफी जादा coding की होई है तो आप normally control F करके भी यहाँ पर canonical type करोगे तो आपको मिल जाएगा यह देखिए तो यह देखिए यह मेरा tag है इसको मैं यह देखिए यहाँ पर लगा हुआ है इसको मैं एक बार copy कर लेती हूँ note pad में जिससे आप अच्छे से देख पाएं यह सर्फ एक simple सा code है यह अगर आप अपनी website में लगा दिया तो search engines को पता रहेगा कि आपके जितने भी चाहिए duplicate pages हो जाएं लेकिन यह आपकी master copy है यानि अगर 50 duplicate keys है हमारे पास तो यह जो key है यानि यह जो चाबी है यह हमारी master copy है और इसी को ही main मानना है इसी को ही indexing करानी है इसी को ही URL शो करना है तो अब देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा ठोड़ा सा coding का part है लेकिन बहुत ही easy है आप असानी से generate करता है और सब में same होता है आप चाहें तो यह मैं description box में टलवा दूँए आप यहां से copy कर लेना और सिर्फ यह जो link की जगा पर अपनी website का वो URL पुट कर देना जो की आप search engine को suggest करना चाहते हो कि यह हमारा main यहां पर URL है तो देखिए simply यहां पर हमारा bracket open हो जाएगा then link then rel rel का मतब relation होता है is equals to then हमारा double quote हो जाएगा और double quote हम लिखेंगे canonical then space आजाएगा then href is equals to then again double quote और इसके बीच में यह हमारा link आजाएगा चीके जी so मैं link यहां पर लिख देती हूँ तो जहां भी मैंने यह link लिखा है वहां पर आपको अपनी web page का url यहां पर type करके देना है कि यह url हमारा main है code बंद हो जाएगा then यहां पर reverse slash आजाएगा और यह bracket बंद हो जाएगा यह बहुत ही simple सा tag है मैं इसको description box में copy करवा दूँगी so आप याद रखिएगा यह link की जगा पर आपको अपनी website का वो link लगाना है so आपने यहां पर देखा कि wskubetic में भी हमने जो tag लगा रखा है उस tag में हमने क्या बता रखा है कि यह हमारा main url है कौन सा url है यह तो अब जो indexing होगी उसमें भी यह वाला url copy किया जाएगा आप भली www.wskubetic.com खोले कोई चाहे कोई सिर्फ और सिर्फ www.wskubetic.com खोले उसे कौन सा url ओपन होगा यही अभी भी आप www.wskubetic.com पर जाएगा देखिएगा कुछ भी type करके देखिए चाहे www लगाईए चाहे नहीं लगाईए आपको जो final url ओपन होगा वो यही होगा ओके सो यह चीज़ आप चेक कर सकते हैं मुझे बताना कि यह चीज़ होई या नहीं और यह जो canonical tag है यह आपको अपनी website में लगवाना है सबसे पहला अगर आपकी coding में है coding में है आपकी website तो आप developer को देंगे यह code आप सीधा copy करके भी दे सकते हैं नहीं तो simply यह जो link है कि यह हमें canonical बनवाना है यानि यह हमें canonical tag में लगवाना है तो developer अपने आपी head section में लगा देंगे नहीं तो बहुत ही simply अपन WordPress अगर WordPress पर website है तब तो एक second में आप canonical tag लगा देंगे तो head section में भी आप जाके लगा सकते हैं क्योंकि हम भी नहीं चाहेंगे कि हमारी website हमारी खुद की website है और उसके multiple यानि duplicate pages बने हुए है तो इसी issue को हटाने के लिए हम लगाते हैं canonical tag तो I hope थोड़ा सा idea आपका clear होगा चलिए एक बार WordPress पर भी मैं आपको दिखा देती हूं तो यह देखे हम आचोके हैं WordPress पर ठीक है तो WordPress में अब आपको क्या गरना है कि जिस भी page पर आपको canonical tag लगाना है उससे open करना है लेकिन उससे भी पहले Yoast SEO आपका install होना चाहिए वैसे काफी सचे से all-in-one SEO से भी आप canonical लगा सकते हैं लेकिन मैं आपको Yoast SEO के टुटोरियल दे रही हूं तो आप दिहान से देखिएगा तो Yoast SEO इंस्टॉल्ड होगा यह पलग इन आपने कर लिया होगा तो पेज़ पर भी लगा सकते हैं पर पोस्ट पर भी लगा सकते हैं तो जैसे मैं पेज़ पर लेती हूं अब मैं आपको बता देते हूं कि कौन सा पेज मैं इसके लिए लेती हूं तो यह सेंपल पेज मैं इसके लिए बनाया है खास कि आपको मैं बता दू तो देखिए यह सेंपल पेज है तो अब देखिए मैं चाहती हूं कि जैसे यह पेज ओपन हो रहा है तो sttps colon double slash then persimclasses.com slash sample hyphen page and slash ये मेरा होना चाहिए canonical tag ठीक है यानि ये वो link होना चाहिए जो कि मेरे भली कोई www.persimclasses type करे चाहे कोई या फिर मैं काम करती हूँ इसको यहाँ पर थोड़ा साब को सभाने के लिए यहाँ पर www भी लिख देती हो ठीक है तो अगर ऐसे duplicate pages हैं तो आप उनको हटाईए और ये मेरा जो page है ये मेरा master copy होगा चीक है तो इसके लिए मैंने इसको एक बार copy कर लेती हूँ और वापस हम आ जाते हैं तो pages पर आप देखिए और ये वाला जो particular page है जहां पर मेरा canonical लगाना है उसको मैं open कर लेती हूँ चीक है तो ये देखिए ये रहा sample page वाला जिसको मुझे edit करना है तो इसमें edit वाला जो option है इस पर हम click करेंगे तो edit पर click करने के बाद में देखिए कुछ इस तरह से आपका ही page open हो जाएगा तो ये देखे ये page इस तरह से कुछ open हो गया है post भी इसी तरह से open हो जाएगा अब आपको scroll down करना है ठीक है यह यहाँ पर AIO SEO settings downloaded है यह तभी होगा जब हमारा AIO SEO लगा होगा यहाँ पर यह Yoast भी नीचे आ जाएगा नहीं तो आपको सिर्फ Yoast ही मिलेगा बस scroll down करते जाना ह और देखना है तो scroll down आप यहाँ पर करेंगे तो यह देखी advanced यहाँ पर सबसे नीचे Yoast SEO की जो settings आ रही है उनमें सबसे नीचे यह advanced का option है advanced option को आपको करना है open तो advanced option में आप लिखेंगे canonical देखे सबसे नीचे है canonical URL अब यहाँ पर आपको वो URL पेस्ट कर देना है जो की पर्शंक्लासर.com लिखा तो मैं इसको www.dot कर देती हूं तो अब यहाँ पर मेरा जो master copy होगी वो काउंट सी होगी www.persumclasses.com slash sample-page slash ठीक है यह हो गया अब इसको कर देना है आपको update चीक है यह यहाँ पर update हो जाएगा चीक है अब मैं यह वाला जो page था इसको मैं open कर लेती किसी दूसरे tab में मतलब एक बार तो जिससे आपको effect immediately देख जाएं तो यह देखें यह page जो है हमारे यहाँ पर आ चुका है जिस पर हमने अभी canonical लगाया है चीक है तो इसके मैं एक बार source code पर चली जाती हूं और इसके हम देख लेते हैं कि यहाँ पर वो जो हमने लगाया ह टैग वो लग गया है यह देखिए जो अभी मैंने यहाँ पर टैग लगाया है वो यहाँ पर देखिए head section में आ गया है link relation and canonical और यहाँ पर यह जो मैंने लगाया था वो यहाँ पर आ चोका है चीक है so I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप canonical लगा सकते हैं और basically क्यों आपको canonical टैग लगाना चाहिए broken चीजें किसी को भी नहीं पसंद होती चाहे वो broken hearts हो या फिर broken links तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं broken links की कैसे उन्हें चेक किया जाए और क्या क्या reason हो सकते हैं जिसकी वज़े से हमारी website पर broken links created हो सकते हैं और जो reason होगा उसी के according उसका solution होगा तो यह सारी बाते जो ह हैं हम इस video में करने वाले हैं तो video को end तक देखेगा क्योंकि इस video के base पर ही आने वाली videos आपको समझ में आएंगी तो ध्यान से पूरी video को end तक देखेगा चलिए फिर video को शुरू करते हैं तो बात हो रही है broken links की देखिए हम जब घर बनाते हैं तो हम नहीं चाहेंगे कि हम broken हो यानि टूटा हुआ हो चीक है टूटा हुआ लिंक का मतलब क्या होता है कि basically जब भी कोई भी person वो URL टाइप करे मेरी website का वो link टाइप करे तो उसे वो page ही ना मिले कई बार ऐसा होता होगा आप surfing कर रहे हैं और आपको दिखता है कि page not found या फिर this page is not available और Amazon का अगर आपने destination पर नहीं लेकर जा रहा है चीक है तो सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर एक website पर link broken होने के link टूटने के क्या reasons हो सकते हैं देखिए पहला reason जो broken link का होता है वो यह होता है कि आपने website बनाए web pages बनाए और उनके URL को change कर दिया जैसे मैंने आपको बताया था कि website हमारी बन ज कि आचुकिए कि कैसे आप URL को optimize करेंगे क्योंकि वो नहीं करेंगे तो हमारी ranking नहीं बढ़ेगी चीक है तो ranking भी हम चाहते हैं साथ ही हम website पर भी नहीं चाहते कि उस पर broken link हो तो जब भी आप किसी website का URL change करते हो जैकि आप domain name तो हम change नहीं कर सकते हैं लेकिन उसका अगर हम slug भी change करेंगे तो वो भी एक change माना जाएगा तो जब भी आप किसी website के URL को change करते हो तो जो पुराना वाला URL है वो not available हो जाता है चीक है जैसे example ले लेते हैं WS Cubetic का तो WS Cubetic का ये WordPress training का एक page है चीक है अभी देखिए इसका जो URL है वो कुछ इस तरह से है मान लीजिए अगर मै इसका URL change करके लिख देती हूँ सिर्फ और सिर्फ WordPress training चीक है तो अगर मैंने इसका URL ये change कर दिया तो जिस person के पास भी इस page का पहले वाला URL था वो जब भी वो पहले वाला URL टाइप करेगा तो उसे क्या मिलेगा इस तरह से एक page मिलेगा उपस the page you are looking is not here चीक है same with किसी भी website क बात कर लो अगर आपके पास उसका कुछ URL है और वो URL उस website के उनर ने change कर दिया है तो अगर आपके पास जो URL है जो current URL है वो आप टाइप करेंगे तो आपको page not found ही दिखाएगा तो ये एक example है broken link का और ये एक reason भी है कि आपने URL change कर दिया इस वज़े से आपकी website पर broken link create हो ग अब वो redirection क्या होता है इसके लिए मैं आपको next videos मैं बताऊंगी कि कैसे आप redirection लगाते हैं उसके अलावा तीसरा reason क्या हो सकता है कि आपने कोई page बनाया जैसे मान लीजे wordpress development training वाला page है हमारा लेकिन इस page को मैं थोड़ी time बाद डिलीट कर देती हूं अगर मैंने ये page ड attached हैं इसके backlinks भी कहीं बने हुए होंगे किसी के पास इसका actual URL भी होगा तो जब भी वो person इस page पर आने की try करेगा इस URL को type करेगा तो उसे page नहीं मिलेगा तो page not exist या फिर मैं कहूं कि page आपने अगर हटा दिया है remove कर दिया है तो भी आपके broken link की problem आ सकती है चीक है तो यह ती पर कोई video डली होई थी कोई PDF था कोई PPT shirt थी तो उसका भी एक अलग से link होगा अगर आपने वो content हटा दिया तो कोई भी person उस link पर जाने की कोशिश करेगा तो again उसे broken link मिलेगा यानि वो page उसे नहीं मिलेगा तो यह भी एक broken link का reason हो सकता है कि आपने जो content upload किया था वो अब से हटा दिया है तो यह कुछ reasons हो सकता है जिसकी वज़े से हमारी website पर broken link create हो सकता है उसी के साथ ही देखिए हमारी website पर ज़रूरी नहीं है कि internal linking की होगी बलकि external linking भी होगी यानि कुछ ऐसे भी links attached होंगे जो कि आपको किसी दूसरी website पर लेकर जा रहे हैं तो अगर वो वाला तो बता दिया कि जब भी आप URL चेंज करता है प्रॉपर री डिरेक्शन करेंगे एक और सबसे बड़ा reason broken link का जो हो सकता है वो यह है कि misspelling अब जैसे मान लीजे किसी को यह वाला URL टाइप करना था लेकिन उसने जैसे development की मैं कहती हूँ जैसे मान लीजे spelling गलत लिग दी औ उसे क्या page मिलेगा नहीं मिलेगा page not found ठीक है तो misspelling सबसे बड़ा reason होता है broken link create करने का तो उसके लावा अगर कोई misspelling करता है अगर कुछ गलत keyword type करता है तो भी वो मेरी website पर land करें इसके लिए हम 404 redirection लगाते हैं वो कैसे लगाते हैं इसके लिए next video आ रही है देखना सार आप चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर कैसे आप किसी website के broken link check करेंगे चीक है तो इसके लिए बहुत ही amazing एक site है और जिसका नाम बहुत ही simple है that is brokenlinkcheck.com ठीक है काफी reliable है काफी अच्छा ये tool है तो इस पर आपको simply अपनी जो website है उसका URL कर देना है copy करके यहाँ पर paste चीक है य यह करने के बाद में आपको यहाँ पर security code डालना है यानि capture आपको लगाना है चीके जी यह मैं लगा देती हूँ and find broken links now थोड़ा सा time लगेगा dip in करता है आपकी website कितनी बड़ी है और उस recording यहाँ पर आपको वो list मिल जाएगी जो जो broken links आपकी website पर added है यह देखिए हमारी processing पूरी हो चुकी है और यह total 4 यहाँ पर broken links मिले है और इसका सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर response भी बताया जा रहा है कि जब भी कोई यह broken link है लेकिन कोई टाइप करता है तो क्या आता है देखिए 404 अभी 404 क्या होता है कैसे लगाता है इसके लिए next video आएगी 500 यह जो error होत जो कि मेरी website पर लगा हुआ है तो अगेन यह इन ही के side से मतलब तो यह जो website है not हमारी website यह जो website है यहाँ पर ही bad hosting की problem है तो इस वज़े साम इसको remove करवा सकते है या फिर इनके developer को अगर आप जानते है और आपके खुद की website तो इसको हम ठीक करवा सकते है उसके लावा यह तो इस पर भी 404 लगा हुआ है तो इसके लिए आपको नेक्स वीडियो को वेट करना पड़ेगा जहां पर आपको detail में यह समझाने वाली हूँ उसके अलावा यह broken link कहां पर है तो यह URL को आप open करके देख सकते हो कि आखिर यह link लगा कहां पड़ा है तो यह देखिए पू यह देखिए यहां पर यह चीज लगी हुई है यहां पर इसका link attached है तो इनको आप ठीक करवा सकते हैं अभी जैसे यह बहुत सारे पहले links थे तो इनको सबको ठीक करवाया है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 404 error page की 404 error page क्या होता है हम इसको कैसे apply करते हैं और आखिर यह SEO की जब भी हम बात करते हैं तो इतना जरूरी क्यों होता है तो यह सारी चीज़ें हम discuss करने वाले हैं आज की इस एक वीडियो में तो चलिए फिर वीडियो को होता क्या है तो देखिए basically यह एक response है इस बात का की browser है यानि जिससे आप browsing कर रहे हैं जिससे आप कोई भी page search कर रहे हैं कि वो browser server से तो connect हो गया है लेकिन exactly जो page हमारा user ढूणने की कोशिश कर रहा है वो page नहीं मिला है तो basically आप कह सकते हैं एक missing page का response क्या है 404 error page अब देखि ही आपको लगाना है अपनी website में जिससे कभी भी ऐसा हो कि आपका user या आपकी audience ऐसा person जो आपकी website तक visit करना चाहता है वो अगर आपकी website का गलत URL टाइप करे तो भी वो land करे 404 error page पर जो की page किसका है आप ही की website का जिससे हमारी जो audience है वो divert ना हो जाए क्योंकि देखिए लेकिन अगर हमारी website पर 404 page added है तो वो person land करे का डिरेक्ट उस page पर example देख लेते हैं पहले जैसे डबलो स्कुप्टिक का ये एक page है चीक है और मैं as an audience इस पेज पर पहुंचना चाहती हूं इस पेज का correct URL क्या है www.wsकुप्टिक.com पहले इनका जो URL था वो कुछ इस तरीके से था कि www.wsकुप्टिक.com फ्लैश पीच्प ट्रेनिंग ये था अब जैसे ही वो user इस page को try करेगा इस page को open करेगा तो उसे ये page तो मिलेगा है नहीं क्योंकि ये page तो अवेलेबल ही नहीं हमारे पास हमारे पास तो कौन सा page अवेल है जिसका URL है www.wsकुप्टिक.com फ्लैश पीच्प ट्रेनिंग डवलप्मेंट इन जोद्पोर चीक है लेकिन अब देखी मालनी जिए अगर ये page नहीं है अवेलेबल तो उसे blank slide आ जाएगी वहाँ पर लिखा होगा page not found लेकिन ये है हमारा 404 error page जिसमें हमारी website का header हमारी website का Twitter सारी चीज़ें आ रही है सिर्फ जो page है वो available नहीं है तो अब इससे क्या होगा मेरी जो audience है अगर मैं इस website पर जाती हूं कि अरे ये page तो अवेलेबल ही नहीं है तो instead going back मैं यहां से देख सकती हूं कि कौन सा page मुझे चाहिए कि अच्छा मुझे PhD training चाहिए था तो यह हुआ है तो ऐसे में क्या problem आती है वो भी आपको पता चल जाएगी जैसे कि example लेरी हूं जैसे ये एक page है ठीक है इसके अगर मैं किसी के for example जैसे ये वाले मैं page पर जाती हूं तो यहां पर इस तरह से कुछ ये link आ जाएगा लेकिन अगर मान लीजिए ये मैंने यहां पर इ इसके मुझे एक particular page पर जाना है जैसे मैं कहती हूं कि women women clothing वाले मुझे page पर जाना मुझे पता है ये पहले page exist करता था या नहीं भी करता तो मैंने ये type किया अब देखिए मुझे क्या मिला page not found ठीक है अब यहां पर यह जो page है ये पूरा blank है क्या मैं इससे divert हो सकती हूं और 100% chances यही है कि मैं back जाओंगी मुझे इस website पर ये page नहीं मिला तो obviously हमारी जो audience है वो divert होगी लेकिन यहीं मैं अगर WSQTX का example लेती हूं अगर मैं XYZ कोई भी यहां पर page टाइप करने कोशिश करती हूं कि मुझे ये page इस website में चाहिए तो यहां पर मुझे वो page नहीं मिलेगा oops the page you are looking is not here back to home तो देखे back to home का भी बटन है इस पर मैं click करूंगी तो home page पर आ जाओंगी उसके अलावा अगर मैं home page पर भी नहीं आती तो यहां पर पूरा इसका जो header है जो footer है पूरा यहां पर available है और मैं कहीं भी कुछी भी page पर यहां पर जा सकती हूं तो कहीं न गहीं हमारी audience divert ना हो अगर वो हमारी website ढूंड रही है तो इस वज़े से हम 404 error page लगाते हैं तो देखें ऐसे ही हर page का मतलब जो भी अच्छी website है जिसका SEO प्रॉपर हुआ हुआ है उसमें 404 error page जरूर होता है जैसे कि मैं example ले लेती हूँ amazon.com का चीके slash लगा के अगर मैं कुछ भी 404 ही लिखो या फिर इस तरह से the page you are looking is not there यह लिखो आप कुछ भी कर सकते हैं जैसे इनके amazon पर काफी interesting होता है इनका कि इनकी जब भी 404 page पर आप लैंड करते हो ना तो काफी cute dog's की images होती है और यह ताम-to-time change भी होती रहती है जैसे आप देखोगे तो इनका 404 page ऐसा है तो काफी interesting इन्होंने बना रहा है और यहीं सही आप amazon के home page पर जा सकते हो एक ही click से okay so हर page का जैसे आप flip card का देख लीजे या फिर कोई भी अच्छी website आप उठा लीजे सब पर 404 page होता है क्योंकि obviously वो भी चाहेंगे कि अगर client की गलती से या फिर page exist नहीं कर रहा इस वज़े से अगर page नहीं मिल पाता मेरी audience को तो वो कहां land करें वो land करें 404 page पर जहां से वो मेरे home page पर या फिर मेरे other pages पर जा सके ठीक है तो अब आपको करना क्या है अगर आपकी coding में website है तो अपने developer को आपको बताना है कि मेरी website में 404 page exist नहीं करता check कैसे करेंगे मैं आपको बता दिया अपना domain name लिखो slash करके कुछ भी xyz page का नाम डालो गलत डालो और देखो कि किस पर आप land कर रहे हो यानि क्या वो page है क्या 404 available है अगर 404 available है तो इस तरह से कुछ आ जाएगा या 404 लिखा आ जाएगा या फिर वहाँ पर home page का link आ तो आप इसे बनाईए और add कीजे हमारी website में लेकिन अगर wordpress पर website है तो within second हम यहाँ पर 404 page लगा लेंगे चली यह तो बात होगी कि अगर आपकी coding में website है तो आप क्या करेंगे कैसे 404 अपने developer को आप guide करेंगे आप कोई भी अपनी पसंद का template जो है page वहाँ पर उनको suggest कर स करते हैं कि इस तरह से दिखना चाहिए जिसे मैं आपको Amazon का example दिया वैसे ही आप अपना customer बना सकते है बस ध्यान रखिए कि वहाँ पर आपका header footer आए उसके अलावा एक home page पर जाने का भी direct button हो आप यहाँ पर wordpress की बात करते हैं तो देखिए wordpress पर आपकी अगर website होगी उस यहाँ पर टाइप किया गलत url में ने टाइप किया तो देखते हैं क्या यहाँ पर page आता है तो देखिए इस तरह से यहाँ पर error 404 आ रहा है लेकिन यहाँ पर header footer आ रहा है तो यह automatically आपको जो है wordpress में automatically build आपको 404 page मिलेगा चीक है so I hope तो इसी importance आपको समझ में आई होग लेकिन broken links हमने बहुत सारे पढ़े थे तो broken links में हमने देखा था कि client side से भी error आ सकता है spelling mistake भी वो कर सकता है उसके अलावा हो सकता है कुछ गलतिया हमारी वज़े से हुई हो जैसे हमने पर्मा लिंक किसी का change किया हो तो पहले वाले पर्मा लिंक का हम क्या करेंगे तो उसके लिए और अलग दभी directions होते हैं जैसे 301, 302 उनकी बात मैं next videos में करूंगी I hope अभी आपको 404 जो है वो अच्छे से clear हुआ होगा आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 301 and 302 री डिरेक्शन की 301, 302 री डिरेक्शन होते क्या हैं इन दोनों के difference को भी हम समझेंगे साथ ही practically मैं apply करके भी आपको दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप ये directions अपनी website में लगा सकते हैं तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसे मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं redirections की redirection यानि नाम जहीं बता चल रहा है कि कोई भी visitor जब आपकी website पर आए तो उसकी direction को यानि उसकी दिशा को change कर देना तो क्यों हम redirection करते हैं पहले तो ये बात कर लेते हैं वैसे जब broken links वाली हमने बात की थी कि क्यों broken link create होता है तब मैंने redirection की बात की कि broken link का एक solution होता है redirection ठीक है लेकिन फिर भी हम आज depth में समझने वाले हैं कि 301, 302 redirection होता क्या है वैसे अगर मैं आपको बहुत ही short में एक ही line में दोनों के difference बताऊ ना तो simple सा difference है कि 301 एक permanent redirection है और 302 एक temporary redirection है अब permanent temporary क्या होता है permanent मतलब हमेशा के लिए कि हमारी website के किसी भी webpage को हमने permanently यानि हमेशा के लिए किसी दूसरे URL पर direct कर दिया है ये होता है permanent redirection और ऐसे time में लगता है 301 लेकिन अगर मान लीजे permanently नहीं कुछ समय के लिए हम अपने audience को divert कर रहे हैं किसी दूसरे URL पर तब लगता है 302 redirection चीक है तो सबसे पहले बात करेंगे 301 की फिर हम वापिस 302 पर आएंगे और दोनों को compare भी करेंगे चीक है सबसे पहले 301 की बात करते हैं ऐसा कब होगा कि आपकी website पर आपको permanent redirection लगाने की जरूरत पड़ेगी मैंने previous videos में भी आपको एक example दिया था कि पहले क्या होता था जब phone होते थे लोगों के पास और लोगों की SIM change होती थी अभी देखिए आपका phone number change होता है तो आप क्या करते हैं simply whatsapp पर message डाल देते हैं अपने social media पर डाल देते हैं कि मेरे number change हो गया है यह आप करते हैं लेकिन पहले क्या होता था पहले तो ऐसे कुछ social media होता नहीं था तो पहले लोग क्या करते थे अगर उन्होंने SIM change की है तो वो पुरानी वाली SIM को divert कर देते थे अपनी नई वाली SIM पर जिससे अगर पुराने number पर भी कोई call करे तो उन्हें यह जो अभी current number है नया number है इस पर वो मिले ठीक है तो permanent redirection का पहला reason हो सकता है कि आपकी website ही पूरी move कर गई है देखिए जरूरी नहीं किसी web page को ही हम redirect करेंगे हम अपने किसी web page को हमारे खुद के ही किसी दूसरे web page पर redirect कर सकते हैं उसके अलावा हम अपने web page को किसी दूसरी website के किसी link पर direct कर सकते हैं उसके अलावा हम अपनी पूरी website को direct कर सकते हैं किसी दूसरी website पर चीक है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ किसी web page को ही आप redirect कर सकते हो आप पूरी-पूरी website को भी कर सकते हो अगर आपके साथ कुछ ऐसा हुआ है कि आपकी कोई पुरानी website थी जिस पर आपका काफी अच्छा traffic है लेकिन किसी वजह से आपको कोई दूसरी website बनानी पड़ी और अब आप चाहते हैं कि पहली-वाली website पर जो भी आपका traffic आए वो आपकी नई website पर पहुँचे तो इसके आप.in वाली website का पूरा traffic shift कर सकते हैं .com पर उसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि website की जो ownership है वो चेंज हो जाती है तो complete website redirect हुई हुए इसका मैं आपको best example देना चाहूंगी उसके लिए चले ब्राउजर पर चलते हैं जब मिंत्रा launch हुआ था मिंत्रा.com जो की बहुत ही फेमस e-commerce website है तो मिंत्रा के साथ का जबॉंग भी आया था और आपने आई होप दोनों का ही नाम सुना होगा तो आज के टाइम में जबॉंग का एकदम से नाम ही हट गया है लेकिन अगर मैं जबॉंग की website टाइप करती ह जैसे ही मैं इस लिंक को क्लिक करूंगी कौन सी साइट खुल रही है यहां पर मिंत्रा की साइट खुल रही है मेरा पूरा URL ही चेंज हो गया है वापिस आप ट्राय कर सकते हैं और आपको बिलीव नहीं तो जबॉंग का कोई भी पेज आप ओपन करने की कोशिश कीजिए कि जैसी का भी आपको URL याद हो या फिर मैं कहूंगी www.jabong.com आप खोलिए तो वेबसाइट खुलेगी मिंत्रा की ऐसा क्यों हुआ क्यों क्यों क्योंकि जो जबॉंग है उसको कंप्लीटली उक्यूपाइट कर लिया है मिंत्रा ने मिंत्रा ने उसको खरीद लिया है इस वज याद रखना है और इवन आप अभी भी सर्च करके देख सकते हैं तो जब ओंक आपको कुछ भी नहीं मिलेगा आपको सिर्फ और से मिंत्रा ही मिलने वाला है क्योंकि वह पर्मानेंट रिडिरेक्शन है तो अगर मान लीजे ओनर्शिप चेंज हुई है हमारी वेबसाइट की तो भी पर्मानेंट रिडिरेक्शन की ज़रुत पढ़ सकती है उसके अलावा मान लीजे आपने मल्टिपल ब्लॉग्स बनाए है एक ही ब्लॉग है एक ही कुछ आपका कॉंटेंट है जो आपके मल्टिपल वेब पेज़स पर पढ़ा है लेकिन आप चाते हैं कि डिप्ल सर्टेफिकेट अभी लगाया है तो जो आपका पहले वाला वर्जन था यानि स्टीटीप का उसको आप रिडिरेक्ट कर सकते हैं पर्मानेंटली स्टीटीप एस पर लेकिन अभी के नॉनिकल टैग भी है आपके पास ऑप्शन जो की सेम ही प्रॉब्लम को सॉल करता है लेक कुछ ऐसी बात कर लेते हैं जो कि आपको 301 के बारे में जरूर पता होनी चाहिए है फिर्स्ट ऑफ बात करते हैं पेज रांक की या फिर मैं कहूँ पेज अथारिटी की तो माल लीजे अगर आपका A पेज है और उसको आपने रिडिरेक्ट किया है पर्मानेंटली B पेज तो A पेज की जो अथारिटी थी A पेज की जो पेज रांक थी वो ट्रांसफर होगी आपके B वाले पेज पर क्योंकि आपने पर्मानेंटली रिडिरेक्शन लगाया है उसके अलावा अगर मैं बैंक लिंक जूस की बात करूँ तो वो भी आपके B वाले पर ट्रांसफर है कि जब एक वेब पेज को हम रिडिरेक्श कर रहे हैं पर्मानेंटली दूसरे पेज पर तो क्या होगा और जितने वी उसके असेट्स हैं जितने वी उसके फायदे हैं वो सारे B को मिलेंगे इंक्लूडिंग ट्राफिक चीक है तो आपको आई डेकलर हुआ होगा अब 301 लगाते कैसे हैं यह देख लेते हैं देखिए तो वर्डप्रेस की वेबसाइट पर मैं आपको यह बताने वाली हूँ तो चलिए इसके लिए चलते हैं वर्डप्रेस पर अगर आपकी एक नॉन वर्डप्रेस वेबसाइट है तो इसके लिए आपको कॉंटेक करना पड़ेगा अपने डवलपर को और आप उन्हें गाइड करेंगे कि इस वेबपेज या इस वेबसाइट को पर्मनेंटली चीक है मैं एक बर आपको इंस्टॉल्ड प्लगिन्स में एक बर आपको दिखा देती हूं कि मेरे अलरेडी यह प्लगिन जो है लगा हुआ है यह देखिए यह वाला हमारा प्लगिन है रिडिरेक्शन और इस इस बाय जॉन गॉडले तो आप याद नाम याद रख लेकिन बाय जॉन गॉडले ही आपको देखना है इस पर काफी अच्छी रेटिंग भी और काफी ट्रस्टेड भी है क्योंकि देखिए वर्डप्रेस की वेबसाइड यूजर को मैं यही सजेस्टन देती हूं कि जितना हो सके एक्स वाइज प्लगिन्स नहीं इंस्टॉल कर है काफी अच्छे जिसके रिव्यूज है उसी को ही आप इंस्टॉल करें तो यह वाला आपको यूजर करना है नाम याद रख लेना अब देखिए इसके लिए आपको कर लेना है इसको अच्छे से सेटप ठीक है सेटप करने के बाद में जैसे ही आप इस प्लगिन को ओपन करेंगे ठीक है यहाँ पर आप देखेंगे रिडेरिक्ट का ओप्शन है मैं थोड़ा से इसको जूम कर देती हूं जिससे आप अच्छे से देख पाएं यहाँ पर रिडेरिक्ट का ओप्शन है ठीक है रिडेरिक्ट पर आपको करना है क्लिक अब देखिए यहाँ पर आप को दे देती हूं जैसे कि माल लीजे मेरा जो URL है वो है WS Cubetic Store चीक है ये मेरा URL है चीक है अब इसमें आप से पूछ चा रहे है कि exact match करना है या all parameters add करना है तो इसमें exact match ही इसे रखी है क्योंकि exactly इसी URL पर मुझे redirection डालना है चीक है चीक है तो ये store वाला मेरा URL आ गया वैसे जिसका मैंने WordPress login किया हूँ है वो दूसरी website है चीक है मैं आपको सिर्फ example के तौर पर समझा रही हूँ अब wscriptive.com store वाला जो page है उसको मुझे redirect करना है चीक है तो इसको मुझे redirect करना है www.wscriptive.com services पर चीक है ये करने के बाद में simply आपको क्लिक करना है add redirect पर ठीक है जी add redirect हम कर देंगे ये करने के बाद में ये देखिए यहाँ पर ये saved भी आ जाएगा कि किस URL को हमने किस URL पर redirect कराया है और इसको यहाँ से आप disable और delete भी कर सकते हो ठीक है एक URL को किसी दूसरे URL पर target कर सकते हैं अब देखिए अभी तो यह जो दोनों web pages थे वो एक ही website के थे लेकिन वो दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं इसका ऐसा कोई रोल नहीं है चीक है यह लगा देंगे मैं इसको इबाद डिलीट कर देती हूं चीक है वैसे भी इस website का नहीं है यह लेकिन आप देखिए मान लीजे जैसे मेरी दूसरी website लगाया है तो ऐसा नहीं होगा यह यहां पर बेसिकली जिस website पर आप काम कर रहे हैं उसी का ही आपका वेब पेज होना चाहिए जिसको आप redirect करवाना चाहते हो चीक है यह हो गया अब चलिए यह तो बात होगी एक वेब पेज की लेकिन अगर पूरी की पूरी किसी website को मुझे redirect करवाना है तो यह देखिए यह रा option हमारा site का यहां पर यह redirect लिखे हो है यहां पर ही site का option है site में simply इस site को मतलब जिस site पर भी मैं काम कर रही हूँ उसको मुझे जैसे यह perchamclassic.com है तो इसे मुझे redirect करवाना है wskubetech.com पर चीक है जी तो मैं इसको यहां पर url यहां पर put कर दूँगी और update कर दूँगी चीक है simply मैं करूंगी नहीं obviously बात है so wskubetech.com पर इसको हम update कर दें सब कुछ चला जाएगा wskubetech.com पर तो अगर इस website के backlinks भी created है तो वो भी उसका भी जो link juice है उसका भी जो page rank है वो मिल जाएगा किसको wskubetech.com को तो यह करने के बाद में आप कर देंगे update और बस आपका redirection लग जाएगा इस tool की सबसाची बात ही है कि बहुत easy to use है और एक पर आपने रिपोर्ट में लिख सकते हैं कि किसी web page की बात कर रहे हैं तो okay जी चली तो I hope यह समझ में आया होगा कि कैसे हम 301 redirection लगा सकते हैं और कब-कब हमें लगाना चाहिए चली अब बात करते हैं 302 redirection होता है temporary redirection सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखे temporary redirection हम लगा करेंगे कब पहला reason हो सकता है कि मानलीजिए मेरी कोई website है तो अगर मेरी website पर कुछ update हो रही है तो ऐसे में या तो मेरी audience को एक maintenance page दिख जाए कई बार आपने देखा होगा website पर लिखा होता है आप click करते हैं और उस page पर आता है कि this website is under maintenance तो वह इसी वज़े से वाता है क्यों 0.2 उसके अलाबा अब यहां पर या तो एक maintenance page पर चला जाए मेरा user या फिर वो एक related web page पर चला जाए जैसे example में लेते हूं जिसे मानलीजिए डबलोस क्यूब टेक का store वाला page मानलीजिए उस पर कुछ update चल रहा है तो या तो मैं क्या करूंगी कि जो maintenance page जो मैंने अपनी website पर बना रखा है कि under maintenance उस पर लिखा होगा या फिर लिखा होगा कि this website is under maintenance और कई बारा से लिखा होता है कि our developer is working on this website इस तरह से भी कुछ लिखा हो सकता है तो उस web page पर मैं अपने user code redirect कर दूंगी temporary ठीक है या फिर दूसरा reason क्या हो सकता है कि मानलीजिए डबलोस क्यूब टे पर मैं divert कर दूंगी अब यहां पर एक चीज़ धियान रखनी है कि जो भी आपका redirection हो चाहे वो 301 हो 302 हो वो दोनों पेज में relevancy होनी चाहिए जैसे अभी हमने जबॉंग का example देखा और उसको transfer किया गया था मिंत्रा पर तो देखिए दोनों का ही जो genre है वो सेम है दोनों दोमेन तो खरीद लिया website live भी हो गई चल भी रही है लेकिन उसका content अभी पूरी तरीके से ready नहीं है तो उसके लिए आप चाहेंगे कि उस website के web pages को आप redirect करें आपकी किसी ऐसी website पर जहां पर better content पढ़ा है जी कही बार हम भी ऐसा करते हैं कि जब एक website पर कुछ content का काम चल र and temporary में लगेगा 302 302 में जो आपका link juice है वो transfer नहीं होता है अगर मेरा एक a page है जिस पर maintenance का काम चल रहा है और अगर मैं उसको बी की तरफ redirect करती हूं temporary तो एक ही जो domain authority है ए पर जो link juice है वो transfer नहीं होगा बी पर क्यों क्योंकि मैंने temporary redirection लगाया है इसी लिए 301 redirection and 302 redirection का difference समझना बहत ही जादा जरूरी हो जाता है और 302 redirection लगाने के लिए आपको एक या तो एक नया page maintenance page आपको add करना रहता है या फिर आप किसी और web page पर भी इसे transfer कर सकते हैं लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आप temporary redirect कर रहे हैं किसी web page को तो वहाँ पर 302 redirection ही लगे तो I hope इस वीडियो में आपको 301, 302 से related काफी सारी queries clear हुए होंगी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं technical SEO के एक बहुत ही important factor की जिसका नाम है schema.org या फिर मैं से कहूं schema markup तो schema markup क्या होता है और basically हम इससे अपनी website में apply क्यों करेंगे SEO के लिए ये important क्यों है ये सारी चीज़ें जानेंगे हम आज की इस एक वीडियो में सो बहुत ही ध्यान से आपको ये वीडियो देखनी है क्योंकि schema markup आपका एक advanced SEO का part होता है लेकिन जैसा हमने promise किया था कि हम इस complete SEO course में सारी चीज़ें आपके सारी शेयर करने वाले हैं तो इसी लिए आप make sure करें कि वीडियो को end तक देखें चलिए फिर वीडियो को स्ट्रक्चर डेटा होता किया है क्योंकि कई लोग कंफ्यूज होते हैं schema markup में schema.org में structure data में schema.org एक तरह की structure data है structure data basically एक ऐसा systematic data होता है जो कि different machine learning algorithm जिसको easily समझ जाती हैं समझ पाती है क्योंकि देखिए जैसे हम humans हैं हम अलग-अलग languages समझते हैं वैसे ही different search engines हैं वो भी तो schema markup एक तरह की structure data है जो कि हम apply करते हैं अपनी website में और यह data search engines को यह बताता है कि आखिर हमारी website किस बारे में है थोड़ी सी history के बारे में तो देखिए हुआ कि हम बहुत ही short map को आपको समझाना चाहूंगी क्योंकि theory पर नहीं जादा practical पर focus करना है तो सारे search engines ने मिलकर decide क कि देखिए हर search engine का crawler आता था website को read करता था फिर अपने according वे indexing करते थे और अपने according फिर रैंकिंग देते थे तो जो crawling वाला पार्ट था indexing वाला पार्ट था उसको थोड़ा सा ease up करने के लिए सारे search engines मतला जो major search engines हैं जैसे Google हो गया यह हो गया बिंग हो गया तो अन सारे search engines ने decide कि क्यों ना एक ऐसा data हो एस ऐसी एक vocabulary हो जो कि कोई भी person अपनी website में apply कर दे और उस data को पढ़कर हम यह पहचान ले कि यह website आखिर किस बारे में हैं क्या इसका type है क्या इसकी services है और भी कहीं brief में information इस website के बारे में हमें पता चल जाए और यह data एक structure data होगा जो कि हर एक search engine easily read कर सकेगा तो यह इसकी थोड़ी सी history थी अब यहां पर सवाल आता है कि अगर मैं SEO की बात करती हूं क्योंकि यह थोड़ा से development का पार्ट लग रहा है अगर मैं SEO की बात करती हूं तो SEO के लिए schema markup क्यों जरूरी है तो देखिए दो reason है जिसकी वज़े से आपको अपनी website म क्योंकि आज देखिए आज हमारा main aim क्या है SEO करने का कि जो भी search engines हैं जिन पर हम अपनी ranking अच्छी करवाना चाहते हैं वो हमारी website को अच्छे से समझें this is one of the goal of SEO तो अगर मान लीजे search engine हमसे एक data मांग रहा है कि इस data में आप हमें बता दीजिए कि आपकी website किस बारे में तो result page पर यानि सब पर आपकी website की appearance को और भी improve करता है कैसे improve करता है एक काम करते हैं इसके लिए मैं आपको ले चलती हूं ब्राउजर पर जैसे मैं बहुत सिंपल सा keyword टाइप करते हूं जैसे मैं यहां पर टाइप किया पनीर recipe ठीक है पनीर recipe मैं टाइप किया यह यहां पर यह लेकिन आप यहां पर देखिए अब यहां पर एक तो यहां पर यह कुछ इस तरह की website सा रही है लेकिन एक तरह की यहां पर आप देखेंगे तो यह recipe cards आ रहे है यह recipe cards में देखो इतना tempting यहां पर एक picture लगी हुई है फिर हमारे यहां पर इस recipe का इस post का नाम आ गया उसके अ इन में ऐसा किया है जैसे NGTV food हो गया स्वास्तीज रेसिपी हो गया insanely good recipes हो इन में ही क्यों आ रहा है तो इससे क्या हुआ आप देखिए सर्ब पर appearance जो है कितनी अच्छी लग रही है same with this आप देख सकते कितना अच्छा मुझे appearance यहां पर लग रही है अब आप मुझे आप देखेंगे इधर तो यह देखिए Wikipedia का यहां पर यह एक snippet यहां पर जनरेट हो गया है जिसने शारुकान की images आ रही है वह क्या करते हैं available on कहां है उसके अलाबा एक बिल्कुल short information चीक है तो यह देखिए यहां पर इनके पारे में डिस्क्रिप्शन है इनका birth date आ रही ह है height आ रही है spouse आ रहा है upcoming movies आ रही है और इनके children आ रहे है उसके लाबा कई सारी movies आ रही है songs आ रहे है तो यह चीज़ पॉसिबल हो पाईए schema.org की वज़े से अब आप मुझे बताईए क्या यह चीज़ अपीलिंग है यानि click through rate का यह चीज़ बढ़ाएगी definitely बढ़ाएगी कुछ और example ले लेते हैं जैसे मैं बोलती हूँ कि what is SEO चीज़ यह मैंने एक simple सा keyword यहां पर टाइप किया अब देखिए कुछ बहुत सारी websites आई यहां पर ठीक है Wikipedia का देखो एक और example आ गया चीज़ यह देखिए अब देखिए यह वाली जो first website है इसमें आप देखेंगे तो same website open हो रही है यानि अब आप देखिए कि मैंने एक page को rank कराया लेकिन अगर मैं total links की बात करूं तो यहां पर 1,2,3,4 and 5 links जो हैं वो rank करें हैं चीक है तो यह possible हुआ है सिर्फ और से schema.org की वज़े से चीक है कुछ और examples ले ले लेते हैं जैसे मैंने एक और keyword type किया that how to create a website ची यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर एक automatically जो website में से ही content यहां पर निकल कर यह आ चुका है यहां से मैं इसको read कर सकती हूं और definitely इस चीज के chances बढ़ेंगे कि इस website पर मैं क्लिक करूं तो यह भी चीज जो possible हो पाईए यह भी schema.org की वज़े से हो पाईए ठीक है चलिए इसमें आप देखेंगे तो यहां पर कुछ question and answers आ रहे हैं कि what are the types of computer and what is computer कोई भी इसको यहां पर क्लिक कर सकता है तो मेरे chances बढ़ जाएंगे कि इस पर clicks जादा हो चीक है अब यह चीज भी कैसे possible हूई है यह भी हूई है schema.org की हमने वहां पर FAQs कुछ add कर दिये कि जब भी को इससे related keyword type करें तो website तो आई जाएं और साथ ही search engine को यह कुछ FQs भी यहां पर जनरेट करके रख दे तो यह सारी चीज़ों जो possible होती है यह possible होती है schema.org की वज़े से तो दो reason है जिसकी वज़े से schema.org SEO के लिए बहुत important factor बन जाता है पहला की search engines को यह आपकी website के बारे में information देता है دوسरा इससे आपकि search appearance अभी जो हमने इतने सारे example देखें आपकी search appearance अच्छी होती है. तो चलिए आप देख लें कि यह जो अभी हमने इतने अच्छे results देखें आखिर इनके पीचे क्या language होती है coding इनके पीचे क्या होती है तो चलिए इसके पीछे जो भी अभी में हमने example लिया है इनी website के source code पर चलते हैं जैसे सबसे पहले example जो हमने लिया था recipe वाला इस पर मैं करती हूँ click और click करने के बाद में यह देखी यह recipe थी जो कि मुझे भार भी काफी अच्छे से दिख रही थी तो मैं इसमें organization है ndtv food इसका नाम है और image object यहां पर बताया हुआ है और कौन सी image लगाई है यह भी यहां पर link दिया हुआ है उसके अलावा यह तो देखी पूरे पर page पर लगा हुआ है ठीक है यह ndtv से ही related है लेकिन अगर आप यह वाला schema देखेंगे क्योंकि एक website पर एक से ज्यादा स्किमा भी लग सकता है तो ऐसा कुछ compulsory नहीं है बहुत सारे इससे पेज़ें पर पचास-पचास स्किमा लगे रहते हैं क्योंकि उनकी एक काफी सारे post होता है यहां पर आप देखेंगे तो एक टाइप क्या है रेसिपी यहाँ पर दिया हुआ हैur यहां नहीं लगा है ऐसा नहीं है कि यहां पर Google नहीं फेच किया है data नहीं इहां पर apply किया हुआ है उसके अलाबा रेसिपी ये जैसे 4 है, उसके अलाबा प्रपरइशन टाइम 10 minutes है, 30 minutes है, टोटल टाइम जो लगने वाला है, वो बिसेकली 40 minutes लगने वाला है, उसके अलाबा कुछ Key words यहां पर डाले हुए हैं, उसके अलाबा जो यहां पर recipe के ingredients, वहार आरहे थे वहां पर आये हुए हैं, तो यहां से आपको आडिये मिला जो आखिर आखिर वही दिख लगा रहता है, तो यह डेफिनिटलि आपके STML में ही लगेगा, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, और एक वेबसाइट में एक से जादर स्किमा भी हो सकता है, तो इ आखिर कितने टाइप से हम स्केमा लगा सकते हैं अपनी वेबसाइट पर इसकी कुछ मेंन कैटेगरी में आपको बता देती हूं सबसे पहले आपकी अगर एक और एक और एक और एक और इसके मा लग सकता है उसके अलावा आपकी वेबसाइट पर कुछ FAQ पेज है यानि जहां पर क्वास्टन आंसर आपने कर रहे हैं उसका स्केमा लग सकता है जिससे की सर्फ पर कुछ आपके क्वास्टन आंसर भी शो हो जाएं उसके अलावा ब्रेट क्रम्स ब्रेट क्रम्स का मैंने एक्जाम्पल आपको दिखाया नहीं था मैं आपको बता देती हूं जैसे WSQTEC पर ब्रेट क्रम्स ही लगा हुआ है जैसे नॉर्मली अगर मैं गूगल पर WSQTEC टाइप करते हूं तो यह देखिए इस तरह से यह वेबसाइट तो आ रही है लेकर उसके अलावा तो कुछ और भी यहां पर वेब पेजिस आ रहे हैं यह एक इह एक क्यम है ब्रेट अब्रेकर शेमा केहरा होता है जो कि हम अपनी में लगाते हैं उसके अलावा अगर आपकी विपसाइट पर कोई रेसिपी है तो उसके लिए भी आप सिछमा ळलगेसे लगाएं इसके यह आव सिक अस प्रいた टेख सकता है कि लोकलल ब बिजने देट्स वगर आ जाएंगी, किसी person का आप schema अलग से लगा सकते हैं, अगर आपकी website पर किसी person की profile है, तो उसके लिए आप schema लगा सकते हैं, जैसे आभी हमने शारुक खान वाले example देखा था, उसके अलावा videos पर भी schema लगता है, जैसे YouTube की वीडियो जब भी rank करती हैं, किसी भी social media पर तो उनका एक अलग से ही rich snippet दिखता है, तो जिसके लिए YouTube पर schema भी लगा हुआ है, तो वैसे ही कई सारे schema जो होते हैं, अवेलेबल हैं, जो की लगते हैं, और ये सब depend करता है कि आपकी किस तरह की website है, कैसा आपकी website पर content है, उसके according आप schema लगाते हैं, तो जैसे मैं बता चुकी हूँ, याद रखिएगा कि एक webpage पर एक से जादा schema भी हो सकता है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपनी website पर schema.org या schema markup लगा सकते हैं, इससे पहले वाली वीडियो में हमने complete information समझी थी कि ये क्या होता है और basically schema markup क्यों जरूरी है SEO के लिए तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले वो वाली वीडियो देखिए फिर उसके बाद में इस वाली वीडियो पर आप skip कीजेगा क्योंकि जब तक हम किसी चीज की importance भी समझेंगे उससे सीखने में मज़ा नहीं आएगा तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं जिसमें आपको बताने वाली हूँ कैसे आप अपनी website में schema markup लगा कर अपनी website को कर सकते हैं boost तो आज की वीडियो में मैं आपको practically बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपनी website में schema markup लगा सकते हैं और उससे भी पहले हम उसको generate करना सीखेंगे अब यहाँ पर कुछ चीज हैं जो कि आपको जाना ज़रूरी है देखिए काफी सारी ऐसी websites होती हैं जिन पर schema नहीं लगा हुआ लेकिन फिर भी उनका rich snippet काफी अच्छा देखता है बिलकुल आपको ऐसा लगेगा कि यह schema ही लगा हुआ है देखिए वहाँ पर काम होता है developer का देखिए कई सारी ऐसी languages हैं कई सारी coding में ही इतनी technology आचुकी है कि website के development के time ही कुछ चीजें कुछ elements वहाँ पर add हो जाते हैं जिससे की search engines वहीं से ही data fetch कर लेते हैं जैसे मैं आपको एक example दिखा देती हूँ जिसने पहले मुझे confuse किया था लेकिन जैसे-जैसे मैंने इसके बारे में और पढ़ा तो मेरा doubt जो है clear हो गया साथ ही इसका जो search box है वो बाहर ही आ गया है तो मतलब ये काफी अच्छा example है schema का लेकिन आप यहाँ पर confusion क्या create हुआ कि जैसे मैंने इस website को open किया मैं इसके source code में गई और मैंने जैसे ही यहाँ पर schema टाइप किया मुझे schema नहीं मिला पूरी website पर schema नहीं था तो अब यह क्या हुआ अभी तक तो हम यही सुन रहे थे कि यह सारी चीज़न जो होती है यह search appearance जो होता है यह आपका schema से अच्छा होता है schema जब आप लगाते हैं तभी आपकी यह चीज़ automatically serve पर update हो जाती है लेकिन इस website पर schema नहीं लगा हुआ still इसके जो breadcrumbs है वो काफी अच्छे यहां पर दिख रहे हैं अब ऐसा क्यों हुआ देखिए इसका answer simple सा था कि technology जो है इतनी ज़्यादा develop हो चुकी है जो coding होती है उसी के time ही वहाँ पर कुछ ऐसा data लगा दिया जाता है कुछ ऐसी advanced coding की जाती है जिसकी वज़े से search engines वहीं से ही उस coding से ही उस website development के time जो उसका जो structure है website का वहीं से ही वो कुछ important data fetch कर लेते हैं तो एक चीज़ मुझे समझ में आई कि schema आप लगा रहे हैं वो आपके end से आप best कर रहे हैं लेकिन अगर मान लीजे किसी website पर schema नहीं लगा हुआ लेकिन अगर वो अच्छी advanced technology में बनी हुई है updated technology में बनी हुई है तो आपका developer खुद ही कुछ इस तरह से development उसका कर सकता है कि जिससे search engines जो है वो data fetch कर लें यहाँ पर जो schema है वो हम लगाएंगे अपनी website को और भी better करने के लिए लेकिन अगर मान लीजे किसी website पर आप देखते हैं कि उसका risk snippet काफी अच्छा है और तो उसका मतलब 90% time वहाँ पर schema लगा होगा लेकिन 10% ऐसे भी cases होँगे जहां पर schema नहीं होगा still उस website का search engine result page पर appearance काफी अच्छी होगी तो इस चीज़ पर कभी भी confused मत होईएगा आगे future में आप चलिए देखते हैं कि कैसे हम schema markup generate कर सकते हैं तो देखिए इसके लिए मैं आपको सबसे पहले तो बहुत easy तरीका बताते हूं सबसे easy पहले बात करते हैं फिर हम और भी तरीकों पर जाएंगे सबसे पहला तरीका for example कि आपकी food recipes से related एक blog है तो ऐसे मैं मैं skimma उसका कैसे generate करूं तो मैं सबसे easy तरीका आपको बता रहे हूं food recipes से related है मालो आपने cake recipes आपकी website पर डाली हूई है तो cake recipes से related keyword type करो open करो और देखो कहा rich snippet आ रहे हैं यह देखो इधर time food वाले पर आ रहे हैं इस page को करो open इसके जाओ source code में तो इसके source code पर आप जाईए और फिर यहां पर आप type कीजिए schema तो अब देखिए आप यहां पर यह यह तो main page का हो गया उसके अलावा आप recipe पर आ जाईए जैसे यह रही recipe जिसका हमने basically यहां पर schema लगा हुआ है तो इसको आप यहां तक कर सकते हो copy copy आप यहां तक कर लेंगे जहां तक JSON आपको देख रहा है वहां तक हम इसको copy कर लेंगे copy इसको कर लो और notepad में इसको paste कर दो यह देखिए मैंने यहां पर जो यह data इसको मैंने यहां पर copy कर लिया अब आप इसको edit कर दो edit हम कैसे करेंगे देखिए जैसे यहां पर यह type है तो type तो recipe है उसके अलावा URL है वह आप अपना URL यह दो लिया यहांपर ढाल सकते हैं उसके अलावा नेम जो है इस recipe का वह आप अपने recording आ जल सकते हैं चीक है तो जहांपर भी आपकी चीक हिले होकी. तो यहां प्र atmosphere नजो इसका URL कापी करकर यहां ढाल सकते हैं उसके लावा aggregate rating तो rating total value अभी 3.9 डाली हुई है आप इसको अपने according जैसे जितनी भी आपको अपने recipe के according डालनी है वो आप कर दीजे review count कितने review है वो आप यहाँ पर डाल दीजे उसके अलाबा preparation time की 10 minutes total time में लगेगा 50 minutes तो अगर माल लीजे 40 minutes में आपकी बन रही है तो as it is यहाँ पर आप इस तरह से मतलब सेम ही platform पर आप 40 minutes डाल दीजे और उसके अलाबा इसको पूरा change करके और यह आपका tag हो जाएगा ready यह सबसे easy तरीका बड़ा simple चीक है अब यह तो हो गया चले जी आप ऐसे ही मान लीजे अगर आपकी कोई service से related website है तो किसी service website पर आप चले जाओ जहाँ पर आपको जिसका schema अच्छा लग रहा है उसको copy करके और आप अपने according change कर सकते हो चीक है जी अब मैं आपको actual में generate करना बता देती है यह तो बहुत simple सा तरीका है यहाँ पर हमने किसी और का schema tag लिया उसको अपने according एडिट कर लिया अब मैं आपको पताने वाली हूँ इसके लिए आपको type करना है schema markup generator जैसी आप यह type करेंगे तो काफी सारे tools आएंगे काफी सारे tools की help ले भी सकते हो देखिए अभी जैसे technicalseo.com की हम help लेते हैं लेकिन हो सकता है कि जब आप video यह देख रहे हो तब यह कामी न कर रहा हो तो इसलिए आप जितने भी आपको pages मिलते हैं वो आप देख सकते हैं अब यहाँ पर एक चीज में आपको बता देती हूँ थोड़ सा confused मत होईएगा जो भी non-technical background से हैं कि यह जो structure data होता है न क्योंकि schema markup किया है तो structure data कई type का हो सकता है जैसे micro data भी होता है उसके अलावा हमारा json ldb होता है तो अभी जो latest जो चल रहा है न वो json चल रहा है तो इसलिए मैं technicalseo.com का यूज कर रही हूँ क्योंकि यह जो आपको structure data बना के देगा यह json में बना के देगा जो की latest technology है तो अभी latest के according हमें काम करना है वैसे कई सारी website पर micro data भी लगा होता है तो उसको आप follow मत कीजी क्योंकि हर search engine को latest technologies जो होती है वो काफी जादा attract करती है तो इसलिए जितना हो सके हम अच्छी technology पर ही काम करेंगे तो जेशन पर हम काम कर रहे है तो यह यहाँ पर एक टूल है ठीक है technicalseo.com schema markup generator है इसमें आपको सबसे पहले पूछा जाएगा कि आपको किस type का schema generate करना है आपको breadcrumbs करना है breadcrumbs जैसी आप click करेंगे तो page का नाम आ जाएगा URL आ जाएगा जिसमें आपको WSQTEC का example दिया था उसके अलावा आप event अगर रखना चाते हैं कि मानले जिए कोई event है जैसे आपने देखा होगा कोई show हो रहा है कोई movie है तो उसका event भी आप अपने according उस page पर भी आप यह schema लगा सकते हैं FAQ page अब FAQ page के बारे में एक चीज़ जान लेते हैं कि usually अब आपको क्या approach करनी है पहले क्या होता था कि आपकी पूरा page है उस page पर कहीं भी 2-4 question आप डाल देते थे और फिर वहीं से ही data fetch हो जाता था वहाँ पर आप अपना FAQ skimma लगा देते थे लेकिन अब आपको जो सही practice है वो ये करनी है कि FAQ कैसे लगाना है तो इसके लिए different page बनाना है जिसका नाम ही होगा FAQ और वहाँ पर आपको वो सारे questions डालने जो कि आपकी website पर content से related है तभी ये चीज़ आपके लिए काम करेगी नहीं तो बहुती काम chances है कि अगर आप multiple pages पर questions डाल रहे है randomly तो वो काम करें तो इसलिए मैं आपको suggest करूंगी एक page बनाओ FAQ का उस पर ये schema generate करके डालो उसके अलावा आप देख सकते है how to वाला जो part है कि कि किसी चीज़ को कैसे बनाया जाए तो आपने कई बार देखा होगा ये schema की वज़े से आया है तो ये देखिए इस तरह से आ रहा है तो अब आगे चल लेता है schema job posting हो गई local business हो गया local business के लिए ये जो schema है ये हम लगा सकते हैं अगर आपका business locally भी available है तो उसके अलावा और देखते हैं कि और किस तरह है का ये सारा कुछ change होता जा रहा है क्योंकि organization में आपको phone number डालना पड़ेगा आपकी social profiles डालनी पड़ेगी उसके अलावा और scroll down करते हैं तो किसी person की आप information डाल सकते हैं जैसे मैं आपको Wikipedia का last video में भी example दिखाया था शारुकान का शारुकान का ये page मैं open करती हूँ चीक है और इस पर मैं control U करके control F करके schema type करती हूँ तो देखिए यहाँ पर ये देखिए schema लगा हुआ है schema लगा हुआ है किसका एक person का वैसे इन्होंना article की category में डाला हुआ है बड़ देखिए सारी information यहाँ पर है ये देखिए Indian actor, producer, television, personality और अगर मैं यहाँ भी देखते हूँ सब पर भी तो सेम यहाँ पर चील लिखिए हूँ Indian actor, producer, television, personality राइट ये person का एक schema है जो कि आप अलग से generate कर सकते हैं तो अगर आपकी website पर कोई person की information है profile है तो उस पर उस page पर आप यह schema लगा सकते हैं ठीके schema जो है different different pages पर लगता है लेकिन अगर जैसे कई लोग करते हैं कि header पर लगा देते हैं तो अगर मान लिजे एक ही schema आपको लगाना है तो header पर लगा कर छोड़ दो product की information होगी तो product की भी हम कई बार जैसे Amazon पर देखता है कोई भी आप चीज टाइप कर लो जैसे की iPhone मैंने टाइप किया iPhone जैसी मैंने टाइप किया तो देखे कुछ website तो आ गए लेकिन उसके अलावा यह देखिए product भी आ गया अब आपको अची चीज दिखाते हैं जैसे इस वाले profile को open कीजिए Ctrl-U करके Ctrl-F में हम जैसी schema टाइप करेंगे 100% schema आना है और टाइप भी किया है product है तो यह कई सारे major websites है वो सब ही अपने schema को एकदम up to date रखती है recipe हो गया recipe को मैंने बताई दिया कई सारे example दिखा है इसलिए आप video का भी schema यहां पर लगा सकते हैं और website का तो हम लगाई सकते हैं अब कोई भी आप इनमें सब explore कर लीजएगा मैं आपको एक काम करते हैं किसी भी का भी example दे देती हूँ जैसे मैं आपको organization का example दे सकती हूँ क्योंकि mostly यह जो बहुत popular है आप इनमें सब का try कीजेगा एक-एक को देखेगा कि कैसे schema generate हो रहा है सबसे पहल तो organization का नाम ले लेते हैं कि क्या हमारी जो organization है जैसे मैं WS Cube Tech का एक example लेके चलती हूँ जैसे WS Cube Tech एक educational organization है उसके अलावा more specific तो more कैसा specific अगर मैं करूँ तो मैं college और university एक बार डाल देती हूँ क्योंकि यहाँ पर school ही डाला हुआ है उसके अलावा website का नाम मैं एक बार डाल देती हूँ जैसे WS Cube Tech alternate name इसका डाल देती हूँ जैसे alternate तो कुछ है नहीं तो हम इसको skip कर देते हैं URL मैं यहाँ पर put कर देती हूँ की website का URL ठीक है तो यहाँ पर WS Cube Tech का as it is copy करके हम URL डाल देते हैं ओके जी यह मैंने copy किया और मैं इसको यहाँ पर डाल देती हूँ देखिए यहाँ पर change होता जा रहा है उसके लावा logo अब logo मुझे यहाँ पर चाहिए तो यह मैंने logo को open किया बहुत ही simple टेकनीक आपको बता रही हूँ यहाँ पर logo है इसको कर लो inspect चीक है inspect करने के बाद में इसका link given है यह देखो यह रा image चीक है इसको मैं यहाँ पर इसको कर लेती हूँ copy ओके जी इसको मैंने कर लिया copy और इसके मार जनरेटर में मैंने put कर दिया यहाँ पर मैंने जो यह मेरा logo था उसका link post कर दिया है उसके लावा add contact तो contact है तो किस type का content है जैसे contact है जैसे मैं technical support की बात कर रही हूँ उसके लावा phone number है तो कुछ भी XYZ phone number डाल देते है area जो है हमारा जैसे इंडिया में डाल देती हूँ क्योंकि phone number डाल रहे है obviously क्योंकि मैं चाहूंगी कि लोग मुझे contact करें reach आए मेरे organization पर इंडिया में डाल दिया language जैसे मैंने एक बार English यहाँ पर select कर लेती हूँ उसके बाद में toll free नंबर है ठीके जी अब यहाँ पर जो facebook है उसका url मुझे डालना है ठीके तो एक काम करती हूँ मैं just two तो यहाँ पर जो मैं ws cube facebook है उसको मैं एक बार उसका link जो है copy कर लेती हूँ यह मैंने copy कर लिया इसको मैंने यहाँ put कर दिया twitter जो है उसको भी मैं एक बार सर्च कर लेती हूँ यह ws cube twitter पर जो है okay यह रट twitter पर तो इसको मैं एक बार लेती हूँ copy इसको copy किया और इसको हम यहाँ put कर देते हैं चीके जी ws cube कर देती हूँ इसको और उसके अलावा twitter के अलावा instagram पर भी है हम तो फिर मैं instagram भी एक बार के यहां पर search करके copy करके यहां पर put कर देती हूँ okay यह instagram आ गया और youtube जो कि हमारे सबसे main है youtube भी मैं put कर देती हूँ यूटüb कर लिया तो youtube को मैं कर देती हूँ यहां पर copy and यहां पर कर देती हूँ इसको page चीके जी youtube channel आ गया तो इसको मैं एक बार चलिए यह भी करी लेते हैं जो इतना सहली है तो थोड़ा सा और कर लेते हैं चले जो यह मैंने यहां पर जो LinkedIn है उसका भी URL कॉपी करके यहां पर डाल दिया अब देखे सारे social media platforms आगे यह देखो अब मेरा जो डेटा है न वो यहां पर क्रियेट हो गया चीक है स्केमा है टाइप क्या है college और university टाइप का है लेकिन मैं इसको ने एक काम कर दो चेंज कर देते हैं मुझे सही नहीं लग रहा है यह cooperation है इसको मैं सेलग कर लेंगे और अपने developer के साथ share कर देंगे कि इसको आप अपनी website में put कर दीजिए अब सवाल आता है कि यह हमारे HTML में put होगा लेकिन उसमें भी body में यह header में देखिए अगर यह एक ऐसा schema है जो की पूरी आपकी website को represent करता है तो ऐसे में आपको यह header में लगाना चाहिए लेकिन अगर मान लीजिए यह आपके सिर्फ और सिर्फ home page को represent कर रहा है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अपने body में इसको paste करवाईए जिससे की दूसरे जो web pages उनके लिए आप अलग से schema जनरेट कर सके हैं ठीके जी सिर्फ organization का ही नहीं बलकि सारे type की websites का content के लिए आप यहां से schema जनरेट कर सकते हैं ठ इस वोडियू में हमने सीखा कि आप कैसे आप schema markup अपनी website में लगा सकते हैं और अपनी website को और भी SEO friendly बना सकते हैं आपने notice किया है कि जब भी आप किसी भी website का link आप whatsapp पर या फेस्बुक पर या फिर instagram पर share करते हो तो आप share तो भली एक link करते हो लेकिन वहाँ पर एक बहुती rich graph show हो जाता है यानि एक बहुत अची सी picture जिसमें उस website का नाम उस website का description साथी बहुत अची सी picture भी वहाँ पर आ क्या होता है कैसे हम इसे अपने website में apply कर सकते हैं यह सारी बाते करने वाले हम आज की इस एक वीडियो में तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो आज बात हम करेंगे open graph protocol की तो open graph protocol डवलप किया है facebook ने या फिर मैं कहूं Meta ने तो Meta से related जितने भी social media platform है चाहे मैं Facebook की बात करूं चाहे मैं Instagram की बात करूं या मैं WhatsApp की बात करूं सब पर ये चीज़ अपलाए होगी अब ये होता क्या है इसके लिए एक example में आपको शो कर देती हूं जैसे कि ये picture आप देख सकते हैं screen पर तो यहाँ पर आपको web development course in Jodhpur, android training in Jodhpur ये मैंने type नहीं किया है ये automatically यहाँ पर generate हुआ है ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मैंने WSQTEC पर run किया हुआ है open graph protocol चीक है so आप Facebook पर इस तरह से देख सकते हैं वैसे ही आप एक काम कीजिएगा कि WSQTEC का link copy कीजिएगा या फिर मैं कहूं किसी भी अच् जाएगा तो काफी अच्छा इसी shape में एक image यहाँ पर आजाएगी उसके साथ में description आजाएगा और साथी काफी अच्छा ये एक open graph यहाँ पर दिखेगा हमें तो यह ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर हमने run किया हुआ open graph protocol तो I hope आपको पता तो चल गया होगा कि open graph protocol ह है क्या तो basically एक program है जो कि हम run करते है अपनी website में जिससे आपकी website social media platforms को और वो social media platform which is run by meta या फिर मैं कहूं facebook owned जितने भी social media platform है जिसमें हमारे whatsapp में आता है instagram में आता है उसके लाब facebook में आता है इन social media platform पर आपकी website की appearance काफी अच्छी देखे एक rich snippet की तरह आपकी website देखे इ देखे आप भी चाहेंगे कि आपकी website को जादा से जादा लोग अपने social media पर शेयर करें हम बोलता ने कहीं बार कि share this site या फिर share this video आपने ऐसा YouTube पर भी देखा होगा YouTube पर भी अच्छा open graph आता है तो ऐसा इसी लिए क्योंकि YouTube ने भी वो प्रोटोकॉल लगा रखा होगा अप वीडियो का description होता है तो वैसे ही हम अपनी website के लिए करते हैं तो ऐसा हर website पर नहीं होता है जिस पर ये लगा होगा open graph प्रोटोकॉल उसी पर ही ये इस तरह से एक rich graph दिखेगा तो इससे definitely हमारा CTR जो है वो अच्छा होता है क्योंकि हम कई लोगों को बोलते हैं कि हमारी website को शेयर कीजे वो लोग शेयर करते भी हैं लेकिन अगर मालनीजे Facebook पर किसीने मेरी website का link शेयर किया है और सिर्व वहाँ पर www.scriptic.com लिखा रहा है तो काफी वो अनपीलिंग सा लगेगा लेकिन वहीं अगर एक rich graph आ रहा है तो definitely वो चीज मेरे CTR को सुधारेगी और ये बात ह ये हम open graph protocol add करते हैं हमारी website में जिससे कभी भी कोई अगर शेयर करता है हमारी website को social media platforms पर तो काफी अच्छा उनको एक rich graph देखे अब चलिए बात कर लेते हैं कि आखिर हम ये apply करेंगे कैसे तो open graph protocol अगर आपको लगाना है अपनी website में तो इसके लिए आपको एक code जनरेट करना पड़ेगा जो कि आपकी website के head section में लगेगा अब उस code को देखे अगर आप developer को guide करते हैं तो definitely वो एक code जनरेट कर देंगे आप उनको guide कर सकते हैं आप उनको बता सकते हैं कि आप क्या च तब एक-डोई clicks में आप यह code जनरेट कर सकते हैं आप इसके लिए आपको करना है किया क्या के डीटेल करनी है तो देखिए सबसे पहले आपको फिल करना है तो देखिए सबसे पहले आपको फिल करना है तो जो भी आपकी website अगर कोई भी person आपके किसी बी social media पर शेयर करता ह है तो title क्या होना चाहिए title के अलावा फिर यह description है कि उस website का description देखना चाहिए उसी के साथ ही site का नाम क्या है और उसके अलावा site का URL जैसे में WSQTag यहां पर ओपर करूँगी और उसके अलावा यहां पर जैसे type है तो किस type का आपका business है उसके अलावा number of images मतलब कितनी images यहां पर add करना चाहते हैं तो मैं एक ही image add करूँगी उसके अलावा image का URL आ जाएगा चीके जी चलिए साथ में generate करते हैं सबसे पहले title है तो एक काम कर दी हूं just to save the time में WSQTag का जो title हमने लिखा हुआ है जनरली जो सब के लिए वो में यहां पर paste कर देती हूं यह मैं आप it is ले लेती हूं चीके जी यह मैंना title है और मैं इसको copy करके और यहां पर put कर देती हूं चीके जी यह मैंना title लिख दिया अब देखिए यहां पर क्या है कि आप इसको थोड़ा सा कम भी कर सकते हूं क्योंकि इस title थोड़ा सा lengthy title है तो मैं इसको थोड़ा सा कम कर रही हूं उ जैसे कि मैं यह description ले लेती हूँ, यह मैंने description महीं से copy कर लिया, आप इसको अलग से भी लिख सकते हैं, और attractive बना सकते हैं, वो आपके उपर है, site का name आजाएगा, site का name क्या है, हमारा WS Cube Tech, हमारी site का नाम है, site का नाम पूछा है, ना कि आप से site का URL, URL के लिए एक दूसरा option है, तो मैं यहाँ पर अपनी site का URL पेस्ट कर रही हूँ, homepage का ही आपको करना है, उसके अलावा article जो है, मतलब क्या है, आपकी, मतलब क्या type का आपका business है, तो जैसे मैं यहाँ पर website है हमारी, तो मैं website यहाँ पर लिख रही हूँ, अगर आपका local business है, कोई भी आप ऐसा share करना चाहते हो, आप अपने recording देख सकते हो, number of images, आप यहाँ पर एक ही मैं image अभी add करूँगी, तो आप देखिए, यहाँ पर आपको image का URL चाहिए, तो यह काम करते हूँ, मैं अपना logo ही चाहती हूँ, कि logo ही मेरा display हो, तो मेरे जो WSQTEC का logo का URL है, मैं as it is वही paste कर देती हूँ, यहाँ लोग का URL जो कि मैंने schema.org में add किया था, चाहिए, वही मैं image का URL यहाँ पर कर देती हूँ, यह कर दिया, अब देखिए, आप इधर देखेंगे, तो यह जो जैसे-जैसे मैं यहाँ पर changes करती जा रही हूँ, यहाँ पर यह मेरा code जो है, result जो है, generate होता जा रहा है, यह मेरा tag हो गया, जिससे मुझे paste करना है, मेरी website के head section में, अब मैं इसको कर लूँगी, copy हमने कर लिया, copy करने के बाद में, हम इसको website के head section में paste कर देंगे, अब अगर यहाँ पर आपकी WordPress website है, तो उसके लिए कुछ अ यह वो code है, जो कि आपको यह तो अपने developer को provide करवाना है, और यह आपके add होगा, आपके HTML में, आपके HTML के header में, याद रखिएगा, आपके header है, उसमें add होगा, जिससे वो हर एक page पर लग जाए, तो यह आप उसमें add करवा देंगे, अपनी report में डाल देंगे, कि आपको यह हमारे header में, ठीकशल में लगा हूए होए है, यह यहां से हमारा लगा हुआ है, तो आप देख सकते हैं, यह देखिए, यह यहां तक जो ओजी ही होनी चाहिए चीक है जो आपकी इमेज है वो square size ही होनी चाहिए चीक है और अच्छी quality की होनी चाहिए तो आप अपने recording उसको change कर सकते हो देख सकते हो और जैसा आपको ठीक लगए आप चेंज कर सकते हो अभी जो मैं आपको example दिखा है दिवाली वाले सेल के लिए लगा रखा था क्योंकि जब भी कोई person इस लिंक को शेयर करें तब वहाँ पर वहाँ पर आजाए वह भी तक चेंज नहीं हुआ है बटाल मेक शूर कि मैं चेंज करवा दूँ तो चलिए वर्डप्रेस पर चल लेता है और वहाँ पर देख लेते ह करके अब Yoast में आपको कई सारे यहां पर यह उप्शन मिल रहे हैं इसमें आपको शोचल पर जाना है क्योंकि अल्टिमेटिक हम वेब साथ क्या सुधार है तो शोचल पर आपको जाना है और शोचल पर जैसे ही आप जाएंगे स्क्रोल डाउन करेंगे तो देखिए यहां पर यह फेस्बुक आजाएगा अब देखिए फेस्बुक के लिए अगर आपने इनेबल कर लिया तो डेफिनितली क्या होगा कि फेस्बुक ओन जितने भी शोचल मीडिया प्लेटफॉम है वहां पर यह नेबल हो जाएगा तो इसको हमें कर देना है इनेबल उसके अलावा तो यह आपको बता देगा तो इसलिए मैं ट्राइ करती हूं एक स्क्वेर इमज को ही सलेक करने का नहीं तो आप अपलोड भी कर सकते हैं कोई फाइल तो तो देखिए यह वाली इमज मैं आपको सिर्बताने के लिए शैर कर देती हूं तो अब जब ऑपन ग्राफ यहां पर शेयर किया, चीक है, फेस्बुक कर उसने सिर्फ लिंक शेयर किया है तो ये इमेज देखेगी, अगर मान लीजे, किसी ने फेस्बुक कर लिंक शेयर किया, लेकर उसके साथ में कोई और इमेज लगाई है, तो आपकी ये इमेज शो नहीं होगी, ये तो common understanding है, क्योंकि दो इम हम क्या कर रहे हैं, अपनी वेबसाइट की जो appearance है, चाहे वो search engine पर appearance हो, चाहे मैं बात करूँ, social media पर उसकी appearance तुद रहे, तो ये एक पार्ट था जिससे आप अपनी वेबसाइट की social media पर appearance उधार सकते हैं, तो I hope आपको clear हुआ होगा कि open graph protocol क्या होता है, कैसे हम उसे generate करते हैं, और बस इसी तरह से महनत करते रहो, कुछ न कुछ सीखते रहो, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, twitter cards के बारे में, तो twitter cards क्या होता है, क्यों हो इसे apply करना चाहिए, और इसे हम apply कैसे करेंगे अपनी website में, ये हम जानेंगे आज की इस एक वीडियो में, इस आज हम बात करेंगे, twitter card के बारे में, तो जब हमने open graph protocol की बात की तो वहाँ पर हमने समझा था कि कैसे जो meta-owned social media platforms है, facebook, instagram, whatsapp, उन पर जब कोई हमारी website का link share करें, तो काफी अच्छा एक rich graph वहाँ पर show instead of some link, वैसे ही हम चाहेंगे कि जब भी कोई twitter पर जो की एक बहुती growing platform है इंडिया में, as well as पूरी दुनिया में, जो काफी तेज़े से ग्रो कर रहा है, twitter पर अगर कोई भी हमारी website का link share करता है, भली हम खुद भी link share करते हैं, तो वह काफी अच्छा एक rich graph की तरह show हो, तो देखिए, जब आपको पता है कि जो twitter है, that is not owned by meta, तो meta के लिए हमने लगा लगाएंगे, twitter card, twitter card भी एक तरह का protocol है, जो कि आप अपनी website के spml में लगाते हैं, और जिससे आपकी website की twitter पर search appearance काफी अच्छी लगती है, twitter card अगर आप अपने website पर लगाते हैं, तो यह आपको allow करता है, कि बहुत अच्छी-ची images, videos, और भी interactive information आप share कर सकते हैं, along with your website link, और definitely, I don't think, मुझे बताने की जरुत है, कि इससे आपका CTR और भी जादा improve होगा, क्योंकि search engines जो हैं, वो यह भी देखते हैं, कि आपकी website पर other sources से, यानि other social media platform से कितना traffic आ रहा है, कितना आपका वहाँ पर भी CTR है, तो CTR को बढ़ाने में बहुत जादा help करता है, twitter card, और अगर आपकी corporate website है, यानि मैं कहूँ एक ऐसी website है, जिसे बहुत जादा हो सकता है, twitter पर share किया जाए, या फिर कहीं भी इस website का reference दिया जाए, तो definitely आपको twitter card use करना चाहिए, open graph की तरह ही twitter card एक HTML code होगा, जिसे आपको paste करना होगा, अपनी website के header section में, ठीके, header में ही हम इसे apply करते हैं, जिसे की वो पूरी website पर एक साथ लग जाए, अगर आपकी website का कोई x, y, z page भी अगर share किया जाता है twitter पर, तो भी वो एक काफी rich graph की तरह दिखे, तो चलिए देख लेते हैं कि एक website पर twitter card का protocol किस तरह से दिखाई देता है, जैसे अगर मैं बात करती हूँ, जैसे मैं इसका एक बात देख लेती हूँ, तो हम आचुके हैं इसके source code पर, और यहाँ पर आपको simply type करना है twitter, जैसी आप twitter type करेंगे, तुम आपको पता देती हूँ, कि यह देखे, यहाँ पर यह हमारा twitter card लगा हुआ है, आप देख सकते हैं, चीक है, यह देखे, यह हमार post वहाँ पर देखे, जहाँ पर आपकी desirable वहाँ पर picture हो, description हो, title हो, जिससे कि आपका CTR improve हो पाए, तो अब आप इसको generate कैसे करेंगे, देखे, simple सा तरीका है कि इसको आप copy करके अपने recording change कर सकते हैं, नहीं तो मैं आपको बता देती हूँ, तो देखे, twitter card generate करने के लिए मैं ज चीज़ देख लेते हैं, कि यहाँ पर देखे, इधर आप देखेंगे, तो एप है, आपका player है, आपका summary है, या फिर एक large image के साथ आपकी summary है, तो इसके लावा player है, player में basically आपकी आएंगी videos, अगर आपकी कोई videos है, आपकी streaming है, youtube पर उसको आप शेर करना चाहते हैं, तो उ काफी बड़ी image देखेंगी, तो obviously आप इन दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं, website के लिए, लेकिन आप एक app के लिए भी, और एक player, यानि एक video के लिए भी, आप Twitter कार जनरेट कर सकते हैं, तो मैं summary with large image कर रही है, क्यूंकि हमें website देखनी है, अब यहाँ पर आपका site username है इसमें basically आपको अपकी जो site है, उसका नाम लिखना है, तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, WS Cube or Tech, WS Cube Tech मैंने यहाँ पर यह जो site name है, यह यहाँ पर लिख दिया है, उसके बाद में आपकी site का title, तो इसके लिए जो हमने title SEO के लिए लिखा है, SERP के लिए लिखा है, मैं as it is वही copy कर रही हूँ, तो आप अपने according change भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पर as it is वही title लिख रही हूँ, क्योंकि उसमें मेरे keywords है, और जितने ज़्यादा जगा पर मेरे keywords दिखेंगे, उतने ही chances अच्छे होंगे, तो यहाँ पर मैं उसको थोड़ा से short कर लेती हूँ, और अब यह image URL, कि जो image आप आप शो करना चाहते हैं, वह image यहाँ पर आपको करनी है, तो definitely मैं इसका जो logo है, उसी का ही URL ले ले लेती हूँ, आप चाहें तो अपने logo का URL भी यहाँ पर copy करके डाल सकते हैं, जो कि आपको अपनी website पर easily मिल जाएगा, ठीके जी, यहाँ पर हमने लगा दि करती हूँ, और इसको थोड़ा सा मैं, क्योंकि 200 से तो यह definitely जादा ही होगा, तो मैं इसको थोड़ा सा मैंने कम करके यहाँ पर कर दिया है, यह करने के बाद में आप इसको अपने recording कस्टमाइज कर सकते हो, आप चाहें अलग से अगर Twitter के लिए description लिखना तो आप लेख सकते आपका यहाँ पर जो Twitter कार्ड के लिए जो code है, वो आपका generate हो चुका है, इसको मैं यहाँ पर कर लूँगी, control all करके, save, copy कर लूँगी, चीक है, copy करने के बाद में आप इसको अगर आपकी मानली जिन on WordPress website है, या फिर ऐसे जिसमें developer के आपको help लगेगी, तो आप developer के साथ य header section में paste करना रहेगा, यह आप direct कर सकते हो, नहीं तो अगर आपकी WordPress की website है, तो वहाँ पर आप simply यह code लेकर जाओ, theme editor में जाकर, आप header में जाकर change कर सकते हो, नहीं तो WordPress पर बिना code generate किये हुए भी, आप एक plugin का use करके, एक ही click से Twitter का generate कर लोगे, तो इसके लिए कैसे करना है, चलिए चलते हैं WordPress पर, तो इसके लिए आप इंस्टॉल करना है, योस्ट पर ठीक है, योस्ट पर जाने के बाद में आपको click करना है, शोशल पर ठीक है, यह same step हमने opencraft में भी किया था, तो इसी को हम अब देखिए, जिसे पहले हमने Facebook क्लिक किया था, अब हम Twitter पर जाएंगे ठीक है, Twitter पर जाने के बाद में, simply आपको इसको कर देना है, enable और यहां से आपका default card type जो है, वो चूज कर लेना है, जैसे मैंने summary with large miss select कर लिया, तो इसको हम करके बस कर देंगे, save, बस इतना सा करना है, ना कोई आपको code जनरेट करना है, ना उसको paste करना है, और automatically आपकी website में यह code जो है generate होके hit section में paste हो जाएगा, तो इसी के साथ में मैं आपको Pinterest का भी बता देती हूं, तो Pinterest के लिए भी आपको जो open graph का हमने protocol लगाया था, same उसी से ही आपका Pinterest का का काम हो जाएगा, तो आप इसी तरह से आप Twitter के लिए, Facebook के लिए, और mainly जो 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 मीडिया owned है, that is by Facebook, तो Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter और Pinterest, सबके लिए हम जो open graph है, यह पर मैं को है, एक rich post create करना सीख चुके हैं, बहुत बार एक सवाल पूछा जाता है, कि अगर आपको एक SEO expert बनना है, तो क्या आपको web development की knowledge होना भी जरूरी है, तो देखिए, इसका मैं जवाब देना चाहूंगी, कि नहीं, ऐस compulsory नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती है, जो कि आपको एक website के बारे में पता होनी चाहिए, क्योंकि ultimately आप क्या कर रहे हो SEO में, SEO में आपको search engines के according अपनी website को optimize कर रहे हो, तो एक website की basic information जानेंगे हम आज की इस एक video में, जिससे आपका यह जो base है SEO का, यह और भी information की, क्योंकि देखिए, आज हम किसी चीज़ को optimize करने जा रहे हैं, किसी चीज़ पर काम करने जा रहे हैं, तो उस चीज़ के बारे में basic जो information है, वो हमारे पास जरूर होनी चाहिए, जिससे हम अपना काम और भी efficiently और effectively कर पाएं, तो अगर आपके mind में यह डर है, कि हम तो IT field नहीं है, हमें तो इल्कुल भी knowledge नहीं है, technical, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, तो आज किस वीडियो में जो यह छोटी-छोटी चीज़ हैं, चोटी-चोटी doubts हैं आपके, website को लेकर, technical SEO को लेकर, यह सारे clear हो जाएंगे, तो वीडियो को end तक देखना, क्योंकि कई ऐसे चोट-च तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा important है, तो चलिए बात करते हैं website के बारे में, तो सबसे पहले बात करेंगे web page के बारे में, तो web page क्या होता है, web page एक बहुत ही simple सा document है, जो की आप अपने browser पर देखते हैं, browser जैसे की internet explorer की मैं बात करूँ, google chrome हो गया, या फिर phone में safari होता है, तो यह आपके browser है, browser आपको connect करते हैं server से, अब server क्या होता है, तो server एक storage है, जहां पर बहुत सारा data रखा हुआ है, और उस data को create किया है, जब लोगों ने अपनी websites बनाई, information पूट की, तो जो storage है, वो वहाँ पर create हुई, तो browser जो है, वो आपको connect करता है server से, और server से आपको एक response मिलता है, आपको एक information मिलती है, जो कि display होती है एक page पर और उसे ही हम web page कहते हैं, और एक website क्या होती है, तो website और कुछ नहीं, बलकि इन web pages का ही collection है, सबसे पहले जो आप website पर देखते हैं, वो आपका home page होता है, फिर उसमें जो internal pages होते हैं, वो अलग-अल हमारी website और यह हो गया हमारा web page, अब यह जो website है, यह बनती कैसे है, देखिए, बहुत ही simple तरीके से समझेंगे, जैसे कि building बनती है, वैसे ही हमारी website बनती है, देखिए, building का सबसे पहले क्या बनता है, सबसे पहले building का structure बनता है, एक-एक brick जोड के, काफी अच्छा structure बनाते ह अब building का structure है, वो बनता है brick से, concrete से, वैसे ही जो website का structure बनता है, वो बनता है stml से, stml एक markup language है, जो की use की जाती है, किसी भी website का structure बनाने के लिए, normally किसी भी website का आप structure देख सकते हो, जो previous वीडियो थी, उनमें मैंने आपको source code की बात बताई थी, तो website का जो source code आप देखते हो वो और कुछ नहीं बल्कि क्या है, आपकी website का structure है, चलिए, एक बात देख लेते हैं उसे, देखिए, यह है WSQTEC की website, काफी अच्छी, काफी colorful आपको देख रही है, लेकिन इसका अगर मैं structure देखूं, तो control plus U देख के आप, यह आपका stml में आपकी website का structure है, चलो एक बात clear हुई कि website का structure है, वो आपके से बनाते है, अब देखिए, यहां पर चाहे आपकी किसी भी language में, आपकी website बनी हुई है, चाहे आपकी WordPress website है, चाहे आपकी किसी भी advanced technology में, आपकी website बनी हुई है, लेकिन उसका जो structure है, वो बनेगा stml में ही, यह आपका structure, अब यहां पर एक छ क्या ये एक audience के लिए क्या एक user के लिए ये feasible है इसको समझना नहीं तो इसी लिए इस website का जो structure है उस पर हम style देते हैं अब देखिए ये structure है इस पर style देके हमने ये website बनाई है ये जो आपको इतनी सुन्दर यहाँ पर colorful यहाँ पर ग्राफिक्स के साथ आपको जो चीज़ें द लगाया है हमने styles लगाए है हमने कई effects लगाए है और तब जाकर ये website बनी है अब structure तो हमारा बन जाता है HTML में लेकिन हमारी website की जो styling होती है वो होती है CSS में CSS यानि Cascading Style Sheet CSS एक styling language है जो की use की जाती है एक website का style उसके effects ये जो colorful चीज़ें आप देखते हैं यहाँ पर ये जो इतने अच्छे जो आप graphics देखते हैं ये सारे create किये जाते हैं CSS का use करके तो simple सा अब हम मतलब समझते हैं कि तो देखिए जैसे अ इक ऐसी building में रहना पसंद होगा जिसका सिर्फ structure ही खड़ा है नहीं हम उसका paint करवाएंगे उस पर wall putty होगी उस पर wall paper लगेगा और काफी वो colorful और रहने लाइक बनेगा तो यही चीज़ा हमने website में की हमने website का structure बनाया वो बनाया STML में और फिर उसकी styling की उस पर graphics लगा है में colors add किये वो हमने किया CSS में right so I hope STML और CSS दोनों का मतलब आपको समझने आया होगा एक और example ले लेते हैं जैसे कि एक human body होती है तो human body का जो skeleton होता है यानि उसकी जो bones होती है bone structure होता है वो body का हमारा structure होता है वैसे ही एक website का जो skeleton होता है वो हम तयार करते है STML में और उस पर जो skin जैसे हमारी body पर skin है उसका color है body का eyes, hair है यह सारी हमारी क्या चीज़े होती है यह बनती है CSS से यानि हमारे structure पर style चड़ाने के लिए CSS का यूज किया जाता है तो I hope यह जो example है से आपको और भी जादा clear होगा अब बारी आदी है एक और बहुत ही important language की उसका नाम है JS यान क्या होता है कि देखिए जब भी जैसे ही मैं यहाँ पर इस तरह से कर रही हूँ आप देखेंगे जैसे मैंने company पर click किया इस तरह से यह pop-up box आया उसके अलावा यहाँ पर इस तरह से यह pop-up window आई elements add मुझे करने हैं और तो हम मैं use करूंगी javascript तो यह जो elements है यह special effects है यह स structure बना फिर उसके ओपर हमने style की तो उसके लिए हमने use किया CSS और उसके बाद में कुछ extra effects देने के लिए जैसे building में आपको water supply भी करनी पड़ेगी उसके अलावा आपको electricity भी देनी पड़ेगी lift आपको लगानी पड़ेगी जिससे कि वो जो static चीज है वो dynamic बने और लोग उसम इसको normal web pages होता है इसको dynamic थोड़ा सा बनाने के लिए जो static pages मतलब simple एक page है उसको थोड़ सा dynamic बनाने के लिए उसमें special elements कुछ special effects आड़ करने के लिए हम use करते हैं JS अब website बनाने के बाद यह जो हमने website बना ली जिसमें stml का use हुआ जिसमें CSS का use हुआ जिसमें JS का use हुआ यह कर database है इस पर हमारी website चली जाए जिससे कोई भी person अगर कोई भी हमारा page request करें तो उसे हमारी website दिख जाए right simple language में आपको समझाने के कोशिश कर रही हूं because मैं यही मान के चल रही हूं assumption मेरी यह है कि आप लोगों को बिलकुल भी IT knowledge नहीं है तो जिससे हर कोई इस चीज से benefit ले स तो website बनाने के बाद हम उसे server पर भीजना चाहेंगे server पर भीजने के लिए server यूं समझ लीजिए कि एक land है एक जमीन है तो उस जमीन पर हमें property लेने पड़ेगी तो अब property लेने के लिए अब यह कर सकते हैं कि या तो हम किसी के यहां rent पर ले सकते हैं बहुत सारी ऐसी companies हैं जो आपको lease की तरह एक rented property की तरह आपको कुछ जगा देंगी और वहाँ पर आप अपनी website को रख सकते हो पूरे server पर चीक है और सिर्फ इतना ही नहीं आप उस server पर अपनी खुद की land खुद की property भी खरीच सकते हो जरूरी नहीं है कि आपको सिर्फ rented ही लेना हो अब यह जो hosting आप लेंगे मतलब यह जो rent पर आप property लेंगे इसमें भी बहुत तरीके को होते हैं लेकिन आपको mainly 4 तरीके बताऊंगी पहले तीनी थे अब 4 हो चुके हैं तो पहला तरीका यह होता है hosting लेने का कि आप shared hosting लेते हैं इसमें कोई company है उसमें already काफी land server पर खरीद ली है और उस में से वो कुछ पार्ट आपको दे देती है उसमें से वो आपको अलाओ करती है कि आप हमारे server पर अपनी website को पूट कर दीजे तो ऐसे में क्या होगा कि company ने एक property को multiple websites के साथ में शेर किया हुआ है तो जिसे हम कहते है shared hosting जब आप एक ऐसा server लेते हैं जहां पर और बी कई websites वहाँ पर live है तो आप shared hosting तब लेते हैं जब आपकी website पर ज़्यादा traffic नहीं है मतब normal ही monthly traffic आता है इतनी ज़्यादा request आपकी आती नहीं है तो इसलिए आप shared hosting से भी काम चला सकते हैं अब next type की जो हमारी hosting होती है उसे कहा जाता है VPS यानि virtual private server इसमें basically क्या होता है कि company तो एक तो उसमें से आपका fix हो गया कि 20% जो server है वो आप ही का रहेगा आप ही को dedicated रहेगा तो यह VPS हो गया उसके बाद में next हमारा type आता है dedicated server कि जिसमें आपकी website के लिए एक अलग ही server एक अलग ही property हमने server पर ले रखी है और पूरी आपकी website वहीं live होगी यह हमारा हो जाएगा dedicated server जो भी बहुत जादा popular hosting है वो है cloud hosting तो अब आप अने requirement के according या फिर मैं कहूँ monthly traffic के according, monthly request के according आप अपनी hosting चूज कर सकते हैं, आप shared hosting भी ले सकते हैं, आप VPS भी ले सकते हैं, आप dedicated hosting भी ले सकते हैं, और उसके अलावा cloud hosting भी ले सकते हैं, जो कि आज कल बहुत ज़्यादा popular है, अब चलिए हम एक last चीज समझ लेते हैं, कि website हमारी बन गई, उसको हमने live भी कर दिया, hosting भ हमारे browsers होते हैं, browsers basically एक communicator है, जो हमें connect करते हैं server पर, क्योंकि server पर हम direct connect नहीं हो सकते, as a user हम browser का use करते हैं, browser में mainly जैसे google chrome है, internet explorer है, उसके अलावा phone में, iPhone में आप देखते हैं, तो safari है, तो ये कुछ browsers हैं, जो कि हमें connect करते हैं server से, अब browser पर कैसे ये चीज काम करती है, य ऐसे मैंने यहाँ पर, मान लीजे, कोई भी address डाला, क्योंकि किसी भी website तक हम कैसे पहुँचते हैं, एक address के थुरू पहुँचते हैं, वो बात अलागी कि search engines भी हमारे पास हैं, जो कि different different जो websites ने server पर, उन्हीं का ही data हमें लाकर देती हैं, और मैं already इस पर बात कर चुके हू जो कि उस website का domain name है, domain name एक तरह से आप समझ लीजे, उस website का address है, मैंने website का नाम टाइप किया, wsqptek.com, जैसे ही मैंने यह टाइप करके, enter मैं प्रेस करूंगी, मेरा browser connect होगा server से, और server से मुझे एक response मिलेगा, अभी मुझे response क्या मिला, कि यह website available है, यह लीजे, इस website का homepage, अग for example, let's say, I type this, यह मैंने type किया, अब देखे, क्या हुआ, this site can't be reached, मतलब पूरे server पर जब हम ढूने गए, तो यह website हमें मिली नहीं, उसी तरीके से, अगर मान लीजे, मैंने wsqptek type किया, wsqptek website तो है, लेकिन, यह वाला page मुझे चाहिए, जैसी मैंने enter दबाया, तो यहाँ पर जानी कि आपने जो यहाँ पर domain name type किया है, उसके server से हम connect हो चुके है, लेकिन जो page आप ढूना चाहरे है, जो correct address पर आप जाना चाहरे है, वो हमें नहीं मिला, तो इसी वेबसाइट का 404 error page हमारे पास आ गया है, 404 error page कैसे लगाते हैं, अगर यह video आपको देख नहीं है, तो simple सी चीज़ है, browser पर हम कुछ भी request करता है, हमारा user कुछ भी request करता है, तो browser आपको connect करता है server से और वहाँ से कुछ response लेकर आता है, अब response आपको कुछ भी मिल सकता है, response आपको बोल सकता है कि हमें website ही नहीं मिली, response हमें यह बोल सकता है कि website तो मिली, server तो मिला, लेकिन हमें य पेज बर्टिकुलर नहीं मिला या फिर अगर वो पेज अवेलिबल है तो वो हमें क्या दिखा देगा वेब पेज दिखा देगा यानि इंफोमेशन हमें दिखा देगा राइट तो आप जो अपने सामने देखते हैं वो एक तरह का रिस्पॉंस होता है तो यह कुछ बेसिक इन्फोमेशन थी जो कि आपको एक वेबसाइट के बारे में जरूर पता होनी चाहिए I hope थोड़ा साइडिया क्लियर हुआ होगा जो भी नॉन-IT बेग्ग्राउंड से हैं जिनको डवल्पेंट का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है I hope उनका थोड़ा सा लॉजिक बेसिक जो है वो क्लियर हुआ होगा एक वेबसाइट का SEO तब तक हधूरा है जब तक हम बात ना करें उस वेबसाइट की पेज स्पीड की या फिर मैं कहूँ पेज लोड टाइम की तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपनी वेबसाइट की क्वालिटी उसकी स्पीड चेक कर सकते हैं हम इस वीडियो में एक नहीं बलकि दो टूल का यूज करने वाले हैं तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा हमाने बताया आज बात हो रही है वेबसाइट की पेज स्पीड की या फिर मैं कहूँ पेज लोड टाइम की तो कैसे हम इसे चेक करेंगे तो इसके लिए हम यूज करने वाले हैं दो टूल्स पहला टूल जो है वो है हमारा पेज स्पीड इंसाइट विच पावर बाई गूगल और दूसरा जो हमारा टूल है डाट इस जीटी मेट्रिक्स साथ ही इस वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ और टूल्स भी रिकेमेंड कर दूंगी जिससे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड और क्वालिटी चेक कर सकते हैं लेकिन जो यह मैंने दो टूल्स आपको बताया है यह दोनों ही काफी रिलाइबल और काफी हद तक एक् वीडियो है अगर आपने वह नहीं देखी तो जरूर देखिए और वह वीडियो है जहां पर हमने बेसिक इंफॉर्मेशन डिसकस की थी अबाउट वेबसाइट की वेबसाइट कैसे बनती है कैसे उसका स्ट्रॉक्चर बनता है कैसे स्टाइल बनता है क्योंकि वह सारे जो यहां यूज करने वाले हैं तो इसलिए जो भी में वर्ड बोलूं उसकी पहले से आपके पार नॉलेज होने चाहिए तो इसलिए वह वीडियो आप देख सकते हैं कहां से लिंक मिलेगा सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस का निक मिल जाएगा जिसमें कम्प्ली ऐस चलिए फिर जल्दी से देखते हैं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को चेक कर सकते हैं तो सबसे पहला जो हम डूल यूज कर रहे हैं उसका नाम है पेज स्पीड इंसाइट ठीक है तो यह जो हमारा है यह देखिए इस तरह से कुछ इसका लिंक आएगा वैसे आ तो भी आपको फर्स्ट में ही देखेगा ओके सो यह आप देख सकते हैं इसका एक यूरल इस पेजस्पीड.web.dev इसको हमें कर लेना है ओपन यह काफी अच्छा डूल है और काफी रिलाइबल है पस इसकी एक ही कमी है कि यह थोड़ा सा टाइम जादा लेता है कि प्रोसेस करने में टेस्ट करने में आपकी वेबसाइट की स्पीड को तो सबसे बहले मैं उपन करूंगी WSQ Tech की में वेबसाइट और चलिए देखते हैं कि इस वेबसाइट की जो स्पीड है वो कितनी है चीके चीक सबसे बहले मैंने यहाँ पर कॉपी कर दिया इसका URL में होम पेज ह कdır कि का ही ऐसे यह आपको URL यहां पर पेस्ट करना है में डूमैन में में जीस इसे पूरी वेब साइट की यज बता देगा ंद सि despieड के अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है analyze ऑना जिसे पर क्लिक करने के बाद में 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 कि मैं करें मूबात करेंगे मोबाइल की भी आप performance analysis जो है वो run हो रहा है और यह थोड़ा सा time लेगा कभी-कभी ज़ादा भी ले लेता है it depends on the size of your website कितने pages हैं, right, कितनी बड़ी आपकी website है तो उस recording यह time लेगा और उसके बाद में आपको results लिखा देगा यह देखिए, यहाँ पर आपके कुछ यहाँ पर results आ गए है बाते हम कर रहे थे, इतनी देर में हमरे पर results आ गए है कभी-कभी ज़ादा time लग जाता है, बड़ थोड़ा सा आपको wait करना है अब आपको यहाँ पर origin पर click कर लेना है यह 100 में से marks हैं, उसके अलावा यहाँ पर आपकी speed दी हुई है यह जो 0.8 second है यह चीक है, और यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि कितने में आप pass हैं, कितने में आप fail हैं अब यह देखिए, हमारी यहाँ पर यह जो website की speed जो है वो यहाँ पर आ चुकी है आप यह देखिए, सबसे पहले यह एक तरह से mark sheet जैसा है जैसे आपके exam में mark sheet मिला करती थी, यह इतने marks आए हैं passing marks इतने थे, तो कुछ इसी तरह से यहाँ पर यहाँ पर पूरा data आ गया है कि basically कितनी आपकी performance score है, कितने milliseconds, कितने seconds आपको लग रहे हैं आपकी website को load होने में, उसके अलावा किस तरह से आपकी website रही है यहाँ पर आपको इस तरह से stream map आ गया है उसके अलावा कुछ यह आपको diagnostics भी दे रहे हैं यानि कुछ problems भी बता रहे हैं, जो आपकी website ने problems हैं और उसके अलावा कुछ opportunities भी बता रहे हैं इन इन चीजों को आप सही करके अपनी वेबसाइट की स्पीड को और अच्छी कर सकते हैं लेकिन www.scriptic.com के अगर मैं बात करूँ तो इस वेबसाइट की काफी अच्छी स्पीड है सबसे पहले इस पर भी हम वापिस आएंगे लेकिन सबसे पहले जो आपको चीज करनी है मतलब वन शॉर्ट में अगर आपको चीज देखने हैं तो इस इस परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस अगर हम आप इसकी देखने हैं तो दाट इस 91 यहां पर आपको एक स्कोर चार्ट भी दिया हुआ है अगर 0 से 49 तक अगर आपका यह पुफॉर्मेंस स्कोर है तो आपको डेड मार्क मैं न रेड जोन मैं मतलब आपकी स्कोर है अगर 5289 है तो यह एवरिज स्कोर है लेकिन अगर आपकी 9200 की बीच में मतलब काफी अच्छी आपकी वेबसाइट की स्कोर है कि first contentful paint FCP अब first contentful paint होता क्या है कि देखे जब भी आपकी website load होती है तो आपकी website पर बहुत सारे images, बहुत सारे elements भी आपको दिखते हैं तो पहला element दिखने में कितना time लगा website load हुई उसके बाद मैं मुझे जो पहला contentful paint दिखा यानि पहला element दिखा उसे दिखने में कितना time लगा that is 3.2 seconds अब ये red zone में है मतब इसको मुझे और अच्छा करना पड़ेगा next है हमारा FID FID is first input delay जो FID होता है ये basically आपका interaction का time है कि आपकी audience जैसे ही उनको page दिखा browser से तो वो कितने time में वो available है interaction के लिए ये मतलब होता है FID का और अभी आप FID की speed अगर देखेंगे तो that is 6 millisecond और FID जो है वो आपका 100 millisecond से कम होना चाहिए तो 100 से तो काफी कम है that is 6 millisecond तो ये काफी अच्छी बात है मतलब ये green में है next है हमारा largest contentful paint अब देखें जो element है वो कितनी देर में देखा तो वो देखा 5.7 seconds में ठीक है आप इन एक-एक चीज़ों को यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पर इनके blogs भी है और यहाँ पर आपको बताया भी जा रहा है कि यह जो आपका है यह 2.5 seconds से कम होना चाहिए लेकिन अमारे जादा है 5.7 seconds उसके अलावा बात करते हैं cumulative layout shift की that is CLS अब cumulative layout shift होता क्या है कि basically आपने कई बार देखा होगा जैसे आपको यह website पर गए वहाँ पर आप किसी link को click करने वाले होते हो इतने में वो page जो है load हो जाता है और वो link वहाँ से हट जाता है या फिर आपको यह article पढ़ रहे हो और वो एकदम से move करने लगता है तो basically यहाँ पर यह पताया जा रहा है कि कब आपका page जो है वो stable हो जाता है मदब जिस जगा पर उसे आना चाहिए वो एकदम fix हो जाता है complete load हो जाता है तो उसके लिए हमें time लग रहा है 0.03 second again इस पर click करके भी आप देख सकते हो कि कितनी इसकी requirement है तो जो एक good CLS score होता है वो 0.1 होना चाहिए और हमारा यह यहाँ पर आ रहा है that is 0.03 मतब काफी कम तो यह यहाँ पर कुछ आपको metrics दिये हो है जिनके basis पर आपकी website की performance है जो आपकी quality है वो check ही जाती है बाकी मैं आपको performance का यहाँ पर बता दिया overall performance जो है 91 है that is a good score यह 100 में से score होता है उसके लाब first contentful paint इसके हम बात कर चुके हैं यह आ गया speed index के अगर मैं बात करूं तो that is 2.2 seconds largest contentful paint 1.3 seconds time to interactive कि कितनी देर में आपकी website जो है interaction के लिए ready हो जाती है जिसमें जो basic लिए भी हमने बात की था first input delay यह वाई यह उसके साथ में जो total blocking time है कि कितनी देर के लिए हमारे जो elements है वो block हो गए है तो यह 0 millisecond नहीं कुछ भी कभी भी block नहीं हुआ है उसके लावा cumulative layout जो भी हमने बात की यह हमारा approximately 0.18 seconds है और यहां पर यह basically home page की performance बता रहा आप देख रहें ना this URL उसके लावा अब यहां पर कुछ opportunities आपके लिए है मतलब कि यहां पर ही आपको कुछ advice कर रहे है कि इन चीज़ों को आप improve करके अपनी website की speed को और भी जादा सुधार सकते है पहला है reduce initial server response time अब यह opportunity क्या दिखा रहे हैं कि सबसे पहले ही बोल रहे हैं कि जो initial server response time है जैसे मैं आपको लास वीडियो में बताया था कि browser connect करता है server से जो आपकी website का है वहां से हमारी audience को एक response दिखाता है तो यह जो पूरा time होता है कि browser connect होरा server से वहां से आपके लिए information लेकर आ रहा है उसको webpage के truth दिखा रहा है इस time को आपको करना है कम अभी यह जो time है that is 0.82 second और यह काफी जादा है एकदम red mark में है तो आपको इसको कम करवाना है उसके अलावा आपकी जो images है उनको आपको next gen format जैसे अभी तो देखिए आपने png के बारे में सुना होगा jpeg के बारे में सुना होगा लेकिन उसके अलावा भी कई सारे ऐसे formats हैं जो की cloud पर हैं जिनका यूज करके आप अपनी images को और भी better optimize कर सकते हैं जिसे वेब P के बारे में आपने सुना होगा तो ऐसे जो formats हैं ऐसे जो extensions हैं आप अपनी जो images हैं उनको convert कीजिए जिससे कम size में ही आपको अच्छी quality मिल पाए अपने images की और जैसा हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जो images हैं वो काफी जादा pressure बनाती हैं website पर और जिसकी वज़ज़ से speed जो है वो हमारी कम हो जाती है page low time बढ़ जाता है उसके हलावा reduce unused javascript javascript की हम बात कर चुके हैं यह आपकी website में कुछ extra effect elements add करने के लिए यूज़ की जाती है तो अगर मालीजे कई बार ऐसा होता है कि हमने javascript एक लगाई जैसे हमने मालीजे कोई भी नए तरीके की हमने कुछ element लगाया effect लगाया तो जो पहले वाली हमारी javascript होती है जो कि unused है उनको हम delete करना भूल जाते हैं तो आप अपने developers से coordinate करके इन जे जो unused javascript हैं वैसे ही यहाँ पर unused CSS है इनको आप सही करवा सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर efficiently encode images लिखा हुआ है यानि जो आपकी images है उनको और भी efficiently आप use कर सकते हैं इनकोडिंग उनकी कर सकते हैं यानि उनको compress भी थोड़ा कर सकते हैं जिससे की images का size कम हो और website की speed बढ़ जाए तो यह कुछ opportunities का use करके आप अपनी website की जो speed है उसको बढ़ा सकते है page low time को कम कर सकते हैं चीके जी यह तो था हमारे एक website speed checker जिसका नाम था page speed insight चलते हैं नेक्स टूल की तरफ और उस टूल का नाम है gtmatrix ठीके simply आप gtmatrix टाइप कर लीजे या फिर आप normally google पर टाइप करेंगे website speed checker तो भी आपको यह first यह second number पर definitely दिखने वाला है ठीके तो इस तरह से जैसे आप gtmatrix.com टाइप करेंगे इस तरह से ही आपको page open होगा इसमें आप login भी कर सकते हैं sign up भी कर सकते हैं लेकिन अभी हम सिर्फ one time ही इसका use कर रहे हैं तो इसलिए मैं अपनी website का जो main domain name है उसको यहाँ पर paste कर दूँगी ठीके यह करने के बाद में आपको click करना है test your site अब यह वाला page जो है यह थोड़ा से जाधा time देता है लेकिन कई बार it depends की पहले आपने इस पर search कर रखा है या फिर depend करता है आपकी website के size पर उसके अलावा यह जो tool है यह basically Vancouver Canada का भी server ले रहा है तो यह random server से check कर रहा है तो यह देखिए हमारी जो report है वो यहाँ पर generate हो चुकी है ठीके यह WSQTEC का जो है यह इस तरह से desktop के लिए यह research हुई है ठीक है आप देख सकते हैं इसको आप यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर जैसे पहले आपने देखा तो आप performance score दिया हुआ था यहाँ पर आपको grade दिया हुआ है तो बी grade इसको मिला है तो definitely obviously common sense की बात है कि 71% इसको rating मिली है LCP जिसके last tool में भी हमने बात की ती that is largest content element right उसके अलावा यह आपका TBT है जो की blocking time है जिसके हमने last tool में भी देखा था हमने उसके लावा हमारा यह CLC है तो काफी हद तक आप देखेंगे तो जो हमने previous tool में देखा था page speed insights में उसके comparison में the same ही है almost ठीक है उसके अलावा यह बहुत अच्छा speed visualization यहां पर आ रहा है कि 0.4 second जैसे ही मैंने browser पर request भेजी और server पर जैसी मेरा payload शुरू हुआ उसके 0.4 second में इस तरह से दिखता है 0.7 second में इस तरह से 1.1 second में कुछ इस तरह से मेरी website दिखेगी फिर जैसे जैसे time निकलेगा और जो complete मतब जो fully loaded time है मेरे इस webpage का that would be 3.5 second चीक है उसके अलावा फिर यहां पर नीचे आपके top issues लिखे हुए हैं कि आपके website में basically क्या issues हैं जिनको आप ठीक कर सकते हो उसके अलावा उन issues का impact भी है यानि उन issues की degree भी लिखी हुई है कि medium impact है या फिर medium low है तो जो high वाले होते हैं मतलब जहां पर भी red mark आपको दिखे ना उसको तो आपको बिल्कुल ही सही करवाना चाहिए चीक है लेकि जो medium है उनको भी आप target कर सकते हो लो को आप ignore भी करो तो भी चल है तो अगर dome size को आप कम कर देंगे तो memory usage कम हो जाएगा और comparatively हमारी website के page loading time वो comparatively हमारी website का page load time होगा वो यहां पर कम हो जाएगा चीक है यानि speed अच्छी हो जाएगी उसके अलावा content delivery network अभी content delivery network क्या होता है बहुत ही short में बता देती हूं वैसे आप ले जाना जरूरी नह लेकिन माल लीजे यही अगर कोई लंडन में बैट कर मेरी website को सर्च कर रहा है तो उसे जो result मिल रहा है वो इंडिया के server से यह जा रहा है सीधा लंडन के server में और वहां से audience को deliver हो रहा है तो उसमें टाइम जादा लग रहा है लेकिन अगर मैं use करती हूं CDN तो basically क्या हो मेरा जो server है वो सबके लिए distribute हो जाएगा तो CDN आम तभी apply करते हैं जब आपको लगता है कि आपकी website पर बहुत सारे countries से बहुत different different continents से आपके पास traffic आ रहा है अगर आपकी website पर traffic जो है वो international भी काफी सादा आ रहा है तो आपको CDN definitely use करना चाहिए इसके लिए आप अपने developer को contact कर स है या तो ऐसी images जो की hidden है या फिर ऐसी images जो internal pages में उनकी आप जो downloading है उनकी जो visualization है उसको थोड़ से differ कर दो यानि थोड़े देर के लिए रोग दो जिससे आपकी website पर जो content है वो एक बार apply हो जाए और फिर उसके बाद में image हो तो जिसके लिए आप lazy load भी लगा सकते हैं जब ब्राउजर पर हम cache enable करते हैं इसका मतलब क्या होता है कि अगर कोई XYZ person है उसने मेरी website open करी तो उसके browser पर वो जो मेरा page था information थी वो काफी अत्तर download हो जाती जिसे हम cache बोलता है तो अगर आपने वो enable कर रखा है तो जो second visit होगी उस XYZ person की वहाँ पर उससे जो website दिखेगी website की performance दिखेगी वो काफी fast दिखेगी तो यही वहाँ पर कह रहे हैं उसके अलावा efficiently encode images अपनी images को better तरीके से optimize कीजिए compress कीजिए यहाँ पर हमें कुछ advice दी जा रही है कि आप ऐसा कुछ कर सकते हो उसके अलावा और details आ रही है तो 3.5 second हमारा fully loaded time था अब वो जो time लिया है वो कि जादा साइज है जैसे 1.9 MB तो ठीक है लेकिन जैसे मैं आपको बताया है कि normally जो images होती है वो आपके 100 KB से कम होनी चाहिए तो आप image compression पर ध्यान से सकते हो और जैसे next gen formats में जैसे webp की बात मैं करूं तो ऐसे में आप अपनी images को change कर वा सकते हो okay उसके अलावा js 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 उ सकते हो अब यहां पर देखें जैसे जैसे मेरा काफी ज्यादा स्पेस कवर कर रहा है अगर मैं comparatively बात करूं तो ऐसे मैं क्या कर सकते हूं कि जैसे को मिनिफाय कर सकती हूं मैं अब जैसे मैं थोड़ा साब को बता देच है इसका मैं अगर source code पर जाती हूं तो यहां पर by ने चरण सर्च होता है यह को मैं कि अपर मैं है चैसे का मंता पर सकते हैं कि हमारी जो js सबस्क्राइब कर सकते हैं क्या हमा रिपायकर सकते हो जो अन्यूज सबस्टिम прим journal कि आप अपनी जो उनको आप हटा सकते हैं रिमूव करवा सकते हैं तो वह हम कर सकते हैं उसके अलावा टोटल पेज रिक्वेस्ट जो 124 गही है इतना हमने हमारा जो प्राउजर उसने images के लिए request किया है फिर js के लिए किया है तो images हम समझ सकते हैं कि images को अगर हम तोड़ा कम करें compress करें तो काफी हद तक हमारी speed जो है वो बढ़ जाएगी तो यह जो आपको यहाँ पर data दिख रहा है यह हर website का अलग दिखेगा तो यह तो हमने tools का यूज करके देखा कि कैसे आप अपनी website की speed को check कर सकते हैं आप manually भी देख सकते हैं आप देखे manually में जबी भी आप ऐसा कीजे ना तो incognito mode ही यूज कीजे तो जैसे मैंने wsqtake को यहाँ पर open किया तो मेरी caches से अब आप देखिए तो यह जो total time लगा अभी देखिए जैसी image load होने में काफी time लगा गरीब 3-4 second मुझे यहाँ पर लगे तो इसको आप manually भी check कर सकते हो scroll down कीजिए देखिए मैं इसके लिए आपको सबसे अच्छा तरीका बताती हूँ कि incognito mode में जाना है जैसी अपनी website को open करो और जल्दी से scroll down करना शुरू करो देखो क्या यह scroll down होने में कोई दिक्कत आ रही है अगर देखिए दिक्कत आ रही है या फिर मैं कहूँ बहुत ही ज़्यादा move कर रही है website तो कहीं ना कहीं वो problem है और उसी को ही हमें ठीक करना है तो इसके लिए आप अपने developer को कॉंटेक कर सकते हो उसी के साथ साथ जैसे हमने webpage insights पर देखा आपकी mobile browsing पर कैसी आपकी website की speed है वो भी आप चेक कर सकते हो और साथ ही जैसे कई सारे उसके tools आते हैं जैसे AMP आप लगा सकते हो अपनी website में जिससे आपकी mobile पर आपकी website की एक second से भी बढ़ता है तो आपके page views 30% से भी जादा कम हो जाएंगे या फिर मैं कहूं कि अगर आपके webpage ने एक second भी जादा लिया load होने में तो आपके जो viewers है वो 30% से भी जादा वहीं सही चले जाएंगे abandon कर देंगे आपकी website को देखिए bitter है बट ये चीज़ true है तो बहत ही जादा जरूरी है कि हम अपनी website की speed पर ध्यान दें और उसकी speed को increase करें यानि page load time कम करें तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पताने वाली हूँ कुछ ऐसे ways जो की definitely आपकी website की speed को बढ़ाने में काम आएंगे तो वीडियो को end तक देखना और उसके according जो जो ways आप use कर सकते हो अपनी website में वो आप use करना चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया कि page speed बहुत important role play करती है आपके page views लाने में उसी के साथ conversion होने में बहुत सारे ऐसे surveys हुए हैं जिसमें अगर page speed ठीक नहीं है तो बहुत सारे जो e-commerce website पर जो visit करने वाले लोग हैं वो उसको abandon कर देते हैं और उस website पर दुबारा जाना वो लोग prefer नहीं करते हैं तो आपकी sales तो down होगी ही साथ ही आपके page views भी कम होगे हैंस आपकी ranking भी कम होगी तो इसलिए बहुत जादा जरूरी होता है कि हम अपनी website की speed को बढ़ाएं यानि page low time को कम करें तो इसके लिए कुछ ways जो मैं आपको यहाँ पर suggest करना चाहूंगी अगर आप IT field से नहीं है या फिर मैं कहूं कि आपको web development, coding, programming languages की जादा knowledge नहीं है तो इससे पहले एक वीडियो आई थी जहाँ पर मैंने आपको basic information दी थी website के बारे में तो अगर वो वीडियो नहीं देखी तो description box से आपको playlist मिल जाएगी जिसमें complete SEO course चल रहा है वहाँ पर आपको recently, मतलब इस वीडियो से पहले ही वो वीडियो आई थी जहाँ पर मैंने आपको complete जो basic information है website के बारे में जो आपको जाना जरूरी है वो वीडियो जरूर देख लीजेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कई सारे ऐसे ways बताने वाली हूँ जहाँ पर कुछ ऐसे words आप सुनेंगे जो आपको पहले नहीं बता हूँ तो वो वीडियो भी देख लीजेगा और इस वीडियो को चलिए जल्दी से शुरू करते हैं बहुत सारे ways मैं बताने वाली हूँ अब सवाल आता है कि सारे ways आपको use करने है तो देखिए इस में से अगर आपकी website की performance बहुत जादा खराब है आपकी या फिर मैं कहूँ आपके client की website है तो बहुत जादा अगर उसकी condition खराब है यानि आप test करेंगे website का speed test करेंगे तो उसके लिए हम google page insights यूज़ कर सकते हैं तो आप इन में से कुछ ways use कर सकते हैं जो कि आपके control में होंगे और कुछ तो definitely आपके लिए काम करेंगे तो चलिए फिर ways जानते हैं कि क्या के ऐसे तरीके हैं जिससे हम अपनी website की speed को बढ़ा सकते हैं सबसे पहला और सबसे common तरीका जो कि आपको ज़रूर apply करना चाहिए that is to minify your js and css files आपकी जो js और css files होती हैं उनके बीच का जो extra space है उसको आप minify कर सकते हैं उसको आपको minify करना ही चाहिए क्योंकि देखिए html तो वैसे भी बहुत ही कम space cover करता है लेकिन js files जो होती है css files जो होती है यह काफी ज़ादा space cover करती है अगर मैं पूरे structure की बात करूं website की पूरे size की बात करूं तो इसलिए आप ये चीज़ सबसे पहले recommend करेंगे अपने developer को कि आपकी जो js files है आपकी जो css files है उनको minify करें किसी भी website की js file css file कैसे चेक करने है यह मैं को अलरी बता चुकी हूँ आपको जाना है source code पर source code पर आपको .js आपको type करना है और वो करने के बाद में कई सारी महाँ पे files नहींगी उनको open करके आप देख सकते हैं कि वो minified हैं या नहीं है जैसे मैं आपको कुछ example देती हूँ जैसे यह कुछ CSS files हैं इनको आप एक-एक को open करके देख सकते हो अब देखिए यह वाली जो मेरी CSS file है यह minified नहीं है यानि इनके बीच की जो space देख रहा है यह बहुत जादा है तो इसको basically अब मुझे कम करवाना पड़ेगा यानि इसको minify कराना पड़ेगा बाकी ऐसे आप एक-एक CSS file को चेक कर सो अब देखो यह minified है इनके बीच का space नहीं है तो यह कम space cover करेंगे जिससे definitely मेरी website की page speed बड़ेगी तो यह चीज आपको सबसे पहले करनी है कि JS files को, CSS को और even आप HTML को भी minify करा सकते हो जो कि आपकी page की speed को definitely बड़ाएंगे चीके जी यह हो गया पहला तरीका बहुत ही आसान तरीका इससे आपकी website पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा यानि synchronous नहीं होनी चाहिए synchronous और asynchronous क्या होता है यह समझ लेते हैं synchronous में basically आपकी एक file लोड होगी उसके बाद में आपकी next file लोड होगी और जब तक आपकी first file लोड नहीं होती तब तक next लोड नहीं होगी तो basically कहीं ना कहीं यह एक render blocking का का काम करेगा तो इस चीज को avoid करने के लिए आप asynchronous style रखे आपकी JS और CSS file किस तरह से लोड होगी यह आपको asynchronous रखना है जिससे कि वो जो सारी files हैं वो एक साथ ही लोड होना शुरू हो जाए कोई भी blocking ना हो और जो भी file पहले लोड हो जाए वो महाँ पर appear हो जाए जिससे definitely हमारी जो page speed है वो सुधरे की page load time कम हो जाएगा तो asynchronous वहाँ पर रखिए और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि browser जब आपके page को load करता है तो वो top to bottom जाता है तो top से जब वो bottom की तरफ जाएगा और बीच में वो देखता है कि कोई जो file है जाए वो JS file हो या फिर वो CSS file हो अगर वो load होना नहीं शुरू हुई है तो वो वहीं पर ही रुख जाएगा और जिससे आपका जो browser है वो कही ना कहीं block होगा तो उसको हमें ध्यान रखना है कि asynchronous ही हमें उसका style चूज करना है कि वो कैसे load होंगे तो ये चीज़ अपलाय कीज़ेगा अपनी website में और आपकी website definitely fast हो जाएगी तीसरा तरीका जो कि आपको definitely apply करना चाहिए अगर आप अपनी website के page load time को कम करना चाहते हैं वो है कि जो बड़ी files है जो larger files है उनको defer करना defer करने का मतलब होता है उनको रोकना थोड़ी दिर weight पर डालना ठीक है जैसे जो js files होती है जो की काभी heavy होती है काभी बड़े size की होती है बड़ी images होती है या फिर कोई ऐसा media है उसको आप defer कर सकते हो कि पहले सारे element open हो जाने दो page का जो normal outlook है वो खुल जाने दो और उसके बाद में ये files जो है उनको load होने के लिए आप guide कर सकते हो इसके लिए अगर मैं JS की बात करूँ तो simply defer.js लगता है जो कि आप website के अपने body section में लगाते हैं otherwise अगर आपकी coding में website है तो आप अपने developer को ये चीज़ guide कर सकते हो कि मुझे JS है उसका size जादा है काफी बड़ी JS file है तो आप उसको defer कर सकते हो कुछ particular image को आप defer कर सकते हो और वहाँ पर lazy load आप लगा सकते हो तो deferring the larger elements can definitely speed up your website और ये चीज़ आपको definitely करनी चाहिए क्योंकि देखिया अगर page open होगा अगर मैं एक audience की तरह सोच हूँ तो directly तो मैं उसके काम करने लगूंगी नी मैं पहले उसको website को load होने दूँगी फिर उसके बाद मैं उसके काम करना शुरू करूंगी तो JS files होती है आप उनको थोड़ा सा बाद के लिए रख सकते हो तब मैं आपको बोला था कि क्या आपको एक shared hosting लेनी चाहिए या आपको एक VPS लेना चाहिए या फिर एक dedicated hosting लेनी चाहिए तो यह depends करता है कि कितनी requests आपकी website के लिए भीजी चाहती है या फिर मैं simple language बोलो कि कितना traffic आपकी website पर आता है तो यह भी चीज आपको ध्यान रखनी है कि जैसी आपकी requirement है उसके according ही आप hosting अपनी लें चाहिए वो shared हो चाहिए वो VPS हो या फिर वो dedicated हो या फिर वो cloud हो तो जब भी आप अपनी hosting चूज करें यह ज़रूर ध्यान में रखें कि आपकी requirement कितनी है कितनी request आपकी website के लिए आएंगी और उस recording कहीं उसका असर direct page load पर तो पड़ेगा या नहीं पड़ेगा तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है next चीज जो की बहुत ही ज़ादा common है और वो है image compressions जो आपकी large size of images है और मैं image क्यों कहूं हूँ मैं कहती हूँ media अगर कोई ऐसा media आपने attach किया हुआ है जिसका आपको लगता है कि इसका size काफी ज़ादा है तो उसको आप compress कीजिए वैसे normally google कहता है कि आपकी website पर जो images होनी चाहिए maximum जो उनका size होना चाहिए अगर आप अच्छी speed चाहते हैं तो that could be 100kb तो 100kb से जाद आपकी images ना हो अगर हैं तो आप उनको compress कीजिए तो इस चीज की already वीडियो आ चुकी है कि कैसे आप अपनी images को compress कर सकते हैं WordPress पर कैसे plugin लगा के एक साथ सारी images को कर सकते हैं तो उसके लिए description box में आपको SEO का complete course की playlist मिल जाएगी जहां से आप image compression वाली वीडिय करें क्योंकि देखिए अभी तक हमने PNG के बारे में सुना है JPEG के बारे में सुना है लेकिन कुछ इस तरह के formats हैं जिसमें अगर मालीजिए जैसे मैं webp की बात करती हूं तो webp की 10kb की एक photo और JPEG की 100kb की एक photo की quality बराबर होती है तो approximately 90% से भी जादा आपका space जो है वो web p format में convert करने से आपकी images का कम हो सकता है तो क्यों ना हम next generation format की तरफ ही move करें तो इसी लिए आप अपनी images को ट्राय करें कि जितना हो सके वो next gen format जैसे webp हो गया उसमें convert करें next चीज जो की बहुत जादा important है और आपने जरूर experience की होगी कि कई बार ऐसा आपने देखा होगा कि एक बार आपने किसी website को load किया तो उसमें कुछ time लगा लेकिन जैसे ही आपने उसको next time load किया तो time कम लगा ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके browser का जो cache files होती है उसमें वो storage speed हो जाती है तो आप अगर एक website owner है तो ध्यान रखें कि आपको browser caching भी definitely on रखनी है browser caching एक तरह का यूं समझें आप temporary storage है जिसमें एक बार जब हमारा user load करता है किसी website को तो temporarily उसका data को save हो जाता है तो next time जब आपका user उस website को दुबारा load करता है तो उसको time कम लगेगा और definitely website की speed हमारी बढ़ जाएगी यानि page load time कम हो जाएगा तो आपको ज़रूरी है आप अपने developer को भी चीज़ गाइड कर सकते हैं कि आप browser caching को on रखें उसके लावा एक चीज़ जो कि मैंने last video में वाद की थी वो है CDN CDN का मतलब होता है content delivery network आप usually क्या होता है मैंने last video में भी example यहाँ पर अगर मेरी website है इस server से connected इंडिया के local server से connected है तो लेकिन अगर मेरी website की request आती है US से अमेरिका में कोई person बैट के यहां की website की request कर रहा है तो obviously यहां के server से जितना जादा वो physically दूर है user तो obviously बात है कि जो information है वो काफी दूर तक travel करेगी definitely इस चीज़ में time जादा network जो है basically यूँ समझ लीजे आप एक global server है जो की हर एक country में serve करता है तो इसी लिए अब वहां पर क्या हुआ कि आप यहां पर जो roots है वो बहुत सारे create हो गये हैं और अगर US में ही बैठके मेरा user server से request करता है मेरी website की तो उसे वहीं के ही local server से information मिल जाएगी because I have enabled CDN तो अगर की एक website है जहां पर all over world से traffic आता है request आती है तो definitely आपको CDN लेना चाहिए और अगर आप अपनी website में CDN यूज करते हैं तो not just other countries बड़ आपकी जो खुद की country में भी आपकी website की speed बहुत ही improve होगी next जो कि आपको definitely try करनी चाहिए that is to optimize your CSS normally पहले का होता था कि जो stml है उसी के साथ में आपकी CSS की file लग जाती थी not just a file बड़ सीधा जो data होता था वो आपके stml में ही साथ में लग जाता था जिस वज़े से पूरे stml को load होने में काफी time लगता था क्योंकि CSS उसके साथ में ही merged है लेकिन अब आपको जो आपकी CSS की delivery है वो externally देनी है यानि बहुत ही short में स externally पढ़ी है तो उससे जाधा load महाँ पर नहीं आएगा और definitely जो page load time है वो कम हो जाएगा website की speed बढ़ जाएगी तो अपने CSS की delivery को भी optimize करना बहुत जाधा ज़रूरी होता है इसके लिए directly आप अपने developer से contact कर सकते हैं और उन्हेंने बोल सकते हैं कि तो अगर CSS directly आपके HTML में attached ह तो definitely आपके code का size increase हो जाएगा और उसे load होने में time लगेगा right so simple सी यह चीज़ याद रखनी है कि जो आपका CSS हो वो एक external file में हो ना की inline ही HTML में हो okay so यह चीज़ आप चेक भी कर सकते हैं जिसे WScriptic का भी हमने example लिया आता तो वहाँ पर अलग-अलग files बने हो थे एक तरह के media के साथ में lazy load लगा सकते हैं यानि जब तक आपकी images क्योंकि images को हमें defer करना है मैं आपको बता दिया लेकिन defer जब तक वो हो मतलब जब तक वो load हो रहा है तब तक वहाँ पर एक lazy load दिख जाए जिससे की मेरी जो audience है उसे लगी कि हाँ यहाँ पर एक image है जो कि load हो रही है तो आपको description box से playlist का link में जाएगा वहाँ से आप video देख सकते हैं जहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से आप अपनी website की speed को test कर सकते हो तो time to time आप check करते रहिए और अपनी performance को track करते रहिए और उसी recording यह जो ways मैंने आपको कुछ बताए यह आप apply करते रहिए देखिए मैंने आप को कुछ ऐसे ways बताए हैं जो आप अपने end पर कर सकते हैं लेकिन अभी बहुत सारे ऐसे ways हैं जो कि आपकी website की speed को बढ़ाते हैं और जिनको optimize करके आप उने कम कर सकते हैं कई सारी जो advice हैं वो आपको आपके developer ही देंगे आप उनके साथ discuss कर सकते हैं कि हमारी website की speed बहुत करेंगे तो definitely हमारी website पर traffic बढ़ेगा ट्राफिक बढ़ेगा तो ranking बढ़ेगी तो audience पर ध्यान देना है और मैं आपको पहली बता दिया कि speed अच्छी नहीं होगी तो बहुत जादा आपकी abandon होगी आपके page को और retention आपका कम होगा तो कोई भी ऐसा नहीं चाहता तो इसलिए ब वीडियो में हम जानेंगी कि off-page SEO क्या है साथ ही जब भी आप off-page SEO करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें आप consider करते हैं या फिर मैं कहूं off-page SEO की checklist वो देखने वाले हैं हम इस वीडियो में तो चलिए फिर शुरू करते हैं तो जैसा मैंने बताया आज से शुरू हो रहा है off-page SEO इससे पहले on-page SEO, technical SEO बहुत ही अच्छे से हम कर चुके हैं कुछ ऐसी जो अपडेट्स हैं जो टाइम के साथ चेंज होती रहेंगी वो वीडियो में लाती रहूंगी लेकिन अभी से off-page SEO शुरू कर रहे हैं अब off-page SEO क क्या होता है, already on-page SEO और off-page SEO की difference की video आई थी, वहाँ पर मैं आपको completely अच्छे से समझाया था, नहीं video देखी तो description box से आपको complete SEO course चल रहा है, उसकी playlist मिल जाएगी, free of cost है, सारी video स्टार्टिंग से लेकर end तक देखो, अगर आप SEO सीखना जाते हो, तो off-page SEO क्या होता है, कि द लेकिन अगर मैं बात करूँ off-page SEO की, तो वह technique जो कि आप अपने web page से बाहर जाकर process करते हैं, या फिर वह techniques जिसमें आप अपनी website पर काम नहीं करतें, बलकि अपनी website को link करते हैं, different-different external platforms पर, यही होता है हमारा off-page SEO, यानि off-the-web page जाकर SEO करना, यानि कुछ ऐसी technique supply करना, य चलिए, अब मैं आपको यह बहुत ही अच्छा example देती हूँ, जो कि मैं offline training में जरूरी example पुट करती हूँ, suppose कीजिए, आपका एक घर है, उस घर को आपने बहुत सजाया, comfortable बनाया, cozy बनाया, अब आप चाह रहे हैं कि उस घर में लोग आएं, जादर से जादर महमान आएं, गेस्ट आएं, तो वैसे ही आपने अपनी website बनाई, उस website को काफी अच्छे सो optimize किया, keywords put किये, उसके अलावा आपने speed अच्छी कर दी, सारे factors apply किये, website को बहुत अच्छा बना दिया, और अब आप बोल रहे हैं कि आपके घर पर guest आएं, यानि आपके users आएं, आपकी ranking लेकिन अब यहां पर एक ऐसा factor है, जो कि हमें consider करना जरूरी है, कि suppose किजिए कि आपका घर एक colony में है, और उस घर पर, वहां पर सारे लोग देख रहे हैं, कि आपके घर पर बहुत ही बड़े बड़े लोगों का आना जाना है, जैसे उस area का जो सरपंच है, उस area का जो minister है, वो आपके घर पर आ रहा है, मतलब बड़ी बड़ी जो high authority वाले लोग है ना, वो आपके घर में आ रहे हैं, इससे आपके घर की reputation बड़ेगी या घटेगी, obviously बड़ेगी, तो और भी जो लोग है वो भी आपके घर आना चाहेंगे, right, तो इसी तरह से अगर हमारी website पर कुछ अच्छी website से, कुछ बड़ी website से links आ रहे हैं मेरी website की तरफ, तो search engine जो है, उसे क्या लगेगा, कि ये website important है, कुछ बात है इस website में, इसी लिए इतने बड़े-बड़े लोग, यानि इतनी बड़ी-बड़ी जगाउं से, इतनी बड़ी website से, इतनी important website से, इसके पास link आ आएंगे, तो बस यही example आपको याद रखना है, और हम ऐसे ही off-page SEO करेंगे, कि कुछ ऐसी sites हैं, जो की काफी अच्छी जिन के authority है, कुछ ऐसे platforms हैं, जहां से हम अपनी audience लेकर आ सकते हैं, वो हमें लेकर आने हैं, और यही है off-page का हिस्सा, off-page का सबसे main goal यही होता है, कि जो different-different sites हैं, different-different platforms हैं, उनसे हमारी website पर traffic लेकर आना, जिससे search engine को यह चीज़ लगे, कि यह जो XYZ website है, यानि जो हमारी website है, उस पर लोगों का trust है, अच्छी जो websites हैं, अच्छे platform से वहां पर traffic आ रहा है, और कहीना कहीं यह website genuine है, तो ऐसी जो भी activities होंगी, जो कि हमारी website के बा reference हो, तो यह सब कुछ कहलाएगा off-page SEO में, अब usually जब भी हम off-page SEO की बात करते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही नाम आता है, वो है back links, देखिए back links एक बहुत important पार्ट है off-page का, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको link building करनी है, links ही आपको create करने हैं, और बाकी चीज़ों प बाद में काफी जादा Google इन चीज़ों पर ध्यान देता है, तो जब भी हम off-page को समझते हैं, यह चीज़ भी साथ में समझना जरूरी है, कि हमें कितने links create करने हैं, कि कब हमारे spamming हो जाएगी यह, कब हमारे यह quality back links होंगे, कौन सा हमारा quality back link है, कितने हमें back links बनाने चाहिए एक दिन में या एक महिने में या एक साल में, यह सारी चीज़ें भी discuss करना बहुत जादा जरूरी हो जाता है, लेकिन आज इस particular एक वीडियो में हम सारी checklist discuss करेंगे, कि कैसे कैसे हम off-page SEO कर सकते हैं, और इस वीडियो के बाद में हमारा off-page SEO शुरू हो जाएगा, जहां पर य हम एक एक करके, one by one, practically इस चानल पर करेंगे, तो don't forget to subscribe to WSQPTIC channel, तो चलिए अब जल्दी से checklist देख लेते हैं, कि क्या-क्या वो ऐसी चीज़े हैं, जो कि हम off-page SEO में majorly करते हैं, देखिए, सबसे पहला जो काम हम off-page SEO शुरू करने से पहले ही करते हैं, कि अपनी website के structure को दे तो silo structure को काफी जादा consider किया जाता है, कि off-page के लिए काफी जादा effective है silo structure, अब silo structure क्या होता है, इसके लिए separate में video लेकर आऊंगी, लेकिन structure को समझना website के, उसको सही से implement करना ये बहुत जादा जरूरी होता है, अब काम आता है कि हम जादा से जादा अपनी website का reference, दूसरी किसी website पर दूसरे किसी platform पर दें, चलिए अब मैं आपके साथ share कर रही हूँ कुछ important technique जो कि हम off-page SEO में करते हैं, सबसे पहले search engine submission, देखिए जैसे आपने Google की हमने बात की, तो Google एक search engine है, जिसको हम अपनी website submit करते हैं, उसके लिए SEO करते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे search engines हैं, अभी हम कुछ major के नाम जानते हैं, जैसे Google हो गया, Bing हो गया, Yahoo हो गया, लेकिन उसके अलावा भी कई सारे search engines हैं, अब मैं ये तो नहीं कहती कि वहां से हमें बहुत सारा traffic आएगा, लेकिन monthly अगर हमें कुछ भी traffic वहां से आता है, तो एक हमारी reputation बिल्ड होगी कि सिर्फ Google से ह नहीं, बल्कि और भी search engines हैं हमरे पास लोग आ रहे हैं, तो इसलिए हम अपनी website को different different search engines पर different different platforms पर submit करते हैं, जिससे कि हमारी website register हो जाया उन search engines पर और वहां पर भी कुछ traffic हमारे पास आ सके, तो search engine submission एक important technique है, जो कि हम off page SEO में करते हैं, next आता है free classified submissions, कई सारी यासी websites आपने द website है, तब तो well and good, नहीं तो अगर e-commerce website नहीं भी है, तो भी हम classified post कर सकते हैं, जिसमें हम अपनी website से related कुछ information डाल सकते हैं, तो at least ओस platform पर हमारी website show होगी, list होगी, right, कई नगे उनके reviews में, या फिर मैं कहूं, उनकी listing में हमारी website का नाम जाएगा, तो इससे भी हमें कुछ फा images submit करते हो, बहुत सारी, या भी तो आप दो दिन के नाम जानते होगे, लेकिन काफी सारी ऐसी websites हैं, जहां पर आप अपने कुछ images, कुछ graphic create करके और वहाँ पर submit कर सकते हो, और वहाँ पर आप अपना reference दे सकते हो, अपनी website का, और जिससे definitely कुछ traffic तो हमारे पास जरूर आए एक एक करके हम discuss करेंगे अलग-अलग videos में, चीक है, next होता है, या तो PDF या फिर PPT submission, आप देखिए, कई सारी websites हैं, जैसे आपने slide share का नाम सुना होगा, slide show का नाम सुना होगा, यहाँ पर क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लोग PPTs बनाते हो, वहाँ पर submit करते हैं, और उन PPTs में, या फिर उन PPTs के description में, कही ना कही अपनी website का link attach करते हैं, या फिर reference देते हैं, या फिर credit देते हैं, तो अलग-अलग जो platforms हैं, कुछ अच्छे platforms हैं, जहाँ पर बहुत जादा traffic आता है, monthly, लाखों का traffic है, वहाँ पर हमारी website का अगर link attach हो रहा है, सही तरीके से, त आपके mind में सिर्फ Instagram, Facebook, Pinterest, सिर्फ यही आता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे social media platforms हैं, जिनके आपने भी नाम भी नहीं सुने होंगे, तो कई सारी ऐसी websites हैं, वहाँ पर आप अपना account बना सकते हो, खुद के बारे में post कर सकते हो, खुद की website का reference दे सकते हो, और वहाँ से भी हमें कुछ ना कुछ percentage जो traffic है, वहाँ से आ सकता है, तो social book marking हम करने वाले हैं, उसी के साथ ही forum posting, देखिए कई सारे ऐसे open forums होते हैं, या फिर आपको communities होती हैं, जहाँ पर कुछ discussion का आपका मौका मिलता है, कुछ debate का मौका मिलता है, तो वहाँ पर आप अपना comment कर सकते हो, वहाँ और अपनी website का reference दे सकते हो, और definitely ये भी आपकी website पर traffic लाने में help कर सकता है, मतलब कुछ ना कुछ backlink जरूर आएंगे आपकी website पर, और forum posting क्योंकि it is open for everybody, तो हर कोई participate भी करता है, और उस वज़े से काफी लोगों की नजर भी पढ़ती है आपकी website के link पर, next आता है guest blogging, blogging एक अच्छा option है, अगर आप अपनी website का off page करना चाहते हो, तो अब देखिए, अब यहां पर सबसे बड़ी problem यहाती है, कि हमें पता नहीं चलपाता कौन सी website सही है, कौन सी नहीं है, किस पर quality backlink हम create कर सकते हैं, किस पर नहीं कर सकते हैं, तो यह सारे confusion आपके एक एक करके, एक एक video में हम दूर करने वाले हैं, इसके साथ ही एक और method होता है, जिसे हम कहते हैं, press release submission, देखिए, अगर company में आपकी website पर कोई ऐसा event है, कोई ऐसा offer है, तो जिसकी आप PR submit कर सकते हो, आप press release submission एक तरह से basically अपने events के बारे में कुछ article लिखना, कुछ submit करना, तो ऐसी कई सा website का भी reference दे सकते हो, साथ ही साथ आपकी website की popularity को बढ़ाने में, ये काफी important rule ब्ले करता है, next आता है infographic submission, जैसे कि आपने picture submit की, जैसे आपने बाकी सारे document submit किये, वैसे आप कुछ infographic भी submit करते हो, इसके लिए भी अलग से कुछ websites होती है, उसके साथ ही video submission, जैसे आप YouTube पर आप videos डालते हैं, वहाँ पर आप अपनी website का reference दे सकते हैं, वो एक example है, वैसे ही और भी कई ऐसी websites हैं, जहाँ पर आप video submit कर सकते हो, not just the YouTube, चीक है, तो ऐसी भी websites के बारे में हम जानेंगे, उसके बाद है Q&A submission, देखिए, उसमें सबसे famous है Quora, Quora पर आपने देखा होगा, लोग क consider कर सकते हो, इसके लिए एक Excel sheet हम बनाएंगे, अलग-अलग page हम create करेंगे, और धीरे-धीरे उसी में ही सारा addition हम करते जाएंगे Google की कई सारी algorithm कहती हैं कि back links पर हम focus नहीं करते, लेकिन still जो SEO experts हैं, वो हमेशा advice देते हैं कि आपको कुछ back links create करने चाहिए, तो क्या करें, अब Google algorithm की माने, या फिर जो trend चला आ रहा है, उसको follow करें, इस चीज़ पर हम बात करेंगे, इस वीडियो में, और उससे भी पहले कि आखिर back link होता क्या है, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, तो जैसा मैंने बताया, कि बहुत सारे SEO experts कहते हैं, कि back link create करने चाहिए, back link तो बहुत important part होता है, SEO strategy का, लेकिन Google कई बार चला चला कर बता चुका है, कि back links पर focus मत कीजे, back links create मत कीजे, spamming मत करो, जाधा links मत create करो, तो किसकी बात माने, ये जानना जरूरी है, लेकिन उससे भी पहले की back link होता क्या है, ये समझते हैं, जिनको भी नहीं बता, तो back link basically, अगर मैं बहुत-बहुत-बहुत simple language में बात करूँ, तो back link basically, एक website पर link होता है, किसी दूसरी website का, यानि अगर एक A website है, और A website पर कोई link है, B website का, तो B website का back link कहा है, A website पर, तो जब भी कोई external website, हमारी website का कोई link, अपने content में पुट करती है, तो उस link को हम बोलेंगे back links, और भी simple तरीके से समझते हैं, जैसे आप screen पर देख सकते हैं, कि जैसे ये एक website है, external website, इस external website के content में, कहीं मेरी website, यानि wskubtic.com का link वो मेरे लिए क्या काम करेगा, back link, यानि ये जो link है, ये मेरी website को back link दे रहा है, यानि इस पर होते हुए, लोग मेरी website पर आ सकते हैं, बेसिकली ये connection है, मेरी website और किसी external website के बीच में, ये relationship create कर रहा है, back link, right, so आई हो back link क्या होता है, ये clear आपको हो गया होगा, अब बात कर हैं कि अगर मैं आज की बात करूं, तो क्या current time में back links important role play करते हैं, क्या back links ज़रूरी हैं हमारे लिए अगर हम SEO करना चाहते हैं, तो देखिए अगर मैं बहुत ही short में इस चीज का answer दूँ, तो इसका जवाब होगा हां और नहीं भी, देखिए back links important है, क्योंकि ये define कर रहे है कि हमारी जो website है, उसकी authority कितनी है, हमारी website पर कितनी अलग-अलग type की website से link आ रहा है, और obviously आप किसी इंसान पर trust करेंगे, वैसे तो बहुत सारे इसके reasons होगे कि किसी इंसान पर आप क्यों trust करते हैं, लेकिन अगर मान लीजे एक person है आपके office में, या आपके school में, या आपके trust करते हैं, तो कही ना कहीं आप बोलोगे कि या बहुत लोग इस पर trust करते हैं, तो क्यों ना मैं भी इस पर trust करूँ, तो वैसे ही search engines को जब लगता है कि इस particular webpage पर different sources से, different different websites से traffic आ रहा है, तो कही ना कहीं वो एक trust worthy website search engines को लगती है, अब जैसे अगर कोई XYZ website है, उस पर जितना ज़्यादा trust करेगी search engine किसी particular website पर उतनी ही उसकी ranking अच्छी होगी, लेकिन अब ही सवाल आता है, फिर Google ऐसा क्यों बोलता है, कि back links आप create मत करो, वो spamming में आता है, तो इसका जब आपना एक Hindi phrase से में relate करना चाहूंगी, कि हर चीज की अतीज होती है, वो खराब होती है यानि किसी भी चीज को जब आप access लेते हो, या access consume करते हो, या access करते हो ना, तो वो चीज आपके लिए खराब होती है, वैसे ही SEO में भी हमें ये rule apply करना है, किसी भी चीज को overly optimize नहीं करना है, तो अगर आप off page SEO कर रहे हो, तो वो भी आपको overly off page search engine optimization नहीं करना है, यानि जब आप backlinks create करोगे, तो कुछ अच्छी websites पर ही, अच्छी authority वाली websites पर ही आपको links बनाने हैं, और limited, देखिए मैं हमेशा ये चीज कहती हूँ अपनी classes में, कि एक quality backlink, 1000 backlinks पर भारी बढ़ता है, यानि एक अच्छी website से, अच्छी domain authority वाली website से, अच्छी page authority वाली website से, एक genuine website से, जब आपको backlink मिलता है, और भली आप 1000 backlinks बना लो, वो उसके बराबर होगा, तो एक चीज पर ध्यान देना है, वो है quality backlinks, backlinks बनाने हैं, लेकिन कैसे बनाने हैं, quality backlinks बनाने हैं, और भली कम बनाओ, भली आप महीने में सिर्फ 5 backlinks बनाओ, लेकिन वो इतने quality के होने चाहिए कि वहां से हमें traffic भी आए, प्लस search engine के सामने हमारी web page प्रस्टवर्ती प्रूव हो, रैइट, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, तो बस simple सा rule याद रखना है कि quality over quantity, quality पर focus करना है, quantity पर नहीं, और तभी आप आज के time में backlinks का सही यूज़ करके अपनी website को एक boost देपाओगे otherwise आपकी website spamming में count हो जाएगी और आपकी website को blacklist भी कर सकता है search engine, तो इन चीजों का ध्यान रखना है, अब आने वाली videos में हम ये देखेंगे कि कैसे आप perfectly और बहुती effectively backlinks create कर सकते हो कुछ अची websites को, और other websites के कैसे आपको domain authority check करनी है, page authority check करनी है, ये सारी चीज़ें भी हम discuss क करेंगे और साथ ही जब भी आप एक backlink create करते हो, तो कैसे judge करें कि ये quality backlink है, ये non quality backlink है, कब कितने हमें backlink बनाने चाहिए, इन सारी चीजों का discussion होगा, क्योंकि ये complete course चल रहा है, SEO का, जहां पर एक एक चीज हम साथ में discuss करने वाले हैं, आज की इस वीडियो में हम बात करन किनको no follow रखना चाहिए, ये जो सारी बाते हैं, ये हम आज की इस वीडियो में करने वाले हैं, तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो कर शुरू करते हैं, so backlink की हम बात कर चुके हैं, काफी अच्छे से समझ चुके हैं, हम backlink को वीडियो नहीं देखी, तो इससे just पहले वाल जब आपकी website का link अपने किसी article में, post में, page पर अगर post करती है, तो that would be a backlink, अब backlink क्यों हम बनाते हैं, तो इसकी भी हम बात कर चुके हैं, कि backlink बनाने के बाद में, दो ऐसी चीज़े हैं, जो कि हमें उस backlink से मिलती हैं, पहली audience, कि वहाँ पर अगर कोई scroll कर रहा है, कोई serve क देख रहा है, उस page पर कुछ पढ़ रहा है, उस external website पर, तो वो मेरी website पर आ सकता है, तो पहली चीज़ जो आएगी वहाँ से, वो आएगा traffic, चीक है, इसलिए backlink is important है, दूसरी चीज़ जो उस backlink के through आ सकती है, वो है crawlers, क्योंकि देखिए, मान लीजे, एक a website है, जिसने मेर website का link अपने page पर रखा है, तो जब a website की crawling होगी, चाहे google का crawler हो, चाहे किसी भी website का crawler हो, तो उस website को वो read करेगा, और वहाँ उसे stml में मेरा link मिलेगा, तो वो मेरे link को भी crawl करेगा, यानि अब जो a website थी, उसकी जब crawling होगी, या फिर मैं कहूं, उसकी crawling करते time, मेरी website पर भी crawler आएगा, तो इससे क्या proof होगा, देखें, ये नहीं कि हमरी crawling better होगी, बलकि उस crawler को ये पता चलेगा, search engines को ये पता चलेगा, कि ये जो a website है, ये refer कर रही है, इस मेरी website को, तो मतलब मेरी website की authority बढ़ेगी, reputation बढ़ेगी, right, क्योंकि कहीना कहीं value transfer हो रही है, okay, तो इसी ल अब एक website, किसी दूसरी website को backlink देती है, तो definitely उस website की value, उस website की authority, उस website का link juice transfer होता है आपकी website पर, तो ऐसे में अगर कोई ऐसी website है, जिसकी authority आपसे कहीं जादा है, तो आपके लिए तो ये अच्छी बात हुई, आपके लिए तो एक positive point हुआ, लेकिन उस a website के लिए, ये option रहता है, कि जब भी हम किसी website को backlink दे, तो वहाँ पर हम do follow या no follow चूज कर सकते हैं, do follow का मतलब, अब तो I hope idea ही clear हो गया होगा, do follow का मतलब, कि जब भी crawler मेरी website को crawl करे, तो उस link को भी वो follow कर सकता है, चीक है, अगर मान लीजे, कोई भी tag नहीं लगा, तो वो भी do follow ही माना जाता है, लेकिन दूसरा जो option है, no follow का, कि जब भी मेरी website की crawling हो, तो इस link को आपको follow नहीं करना है, यानि अगर ए website पर मेरी website को कोई link लगा हुआ है, और वो no follow है, तो अब क्या होगा, जब भी a website की crawling होगी, तो audience तो मेरे पास आ सकती है, audience वहाँ पर visit करके, उस link पर click करके, मेरी website पर आ सकती है, लेकिन जो crawler है, वो crawling करते time, मुझे follow नहीं करेगा, मतलब मेरे link पर नहीं आएगा, तो ये होता है no follow, अब इसकी और भी detail में बात करेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं website की no follow किस तरह से लगाया जाता है, देखिए जैसे मैंने बहुत ही simple सा page open किया ह अब इस पर बहुत सारे links attached है, इसकी जब मैं इसका reference ले आता है, तो यहाँ पर भी Wikipedia जैसे काफी सारे links attached है, Wikipedia का example मैंने इसलिए नहीं लिया, क्योंकि फिर आपको लगेगा, कि मैं हर वीडियो में Wikipedia का ही example लेती हूँ, तो इसलिए मैंने सूचा कि कुछ आज different example ले लेता है, बिटे निका का example ले लिया, आप यह चीज किसी भी website में देख सकते हैं, क्योंकि हर website किसी ना किसी external webpage को backlink mostly मतलब देती है, तो जैसे यह website है, यहाँ पर भी कई सारे जो external links है, यहाँ पर internal links की भी बात करूँ, तो वो यहाँ पर attached होंगे, अब यह कैसे check करना कि कौन से no follow है, तो एक बार हम आजाते हैं इसके source code पर, तो यह देखिए हम आगे इसके source code पर, अभी यहाँ पर आपको find करना है no follow, चीक है, no follow सर्च करने के बाद आप देखेंगे, तो चार यहाँ पर ऐसे links attached हैं, जो की no follow tag के साथ है, आप देखिए, यह simple सा जो code होता है, internal या फिर external link का, जब भी हम कोई link attach करते हैं अपनी website पर, तो उसका same ही होता है, लैक इस तरह से bracket शुडू हुआ, then a, href, यह बागी साथी तो class और additional information है, चीक है, आप यहाँ पर आप देखेंगे, तो इस link में relation कैसा है no follow, तो simply जो आपका tag होता है, external link या internal link का, उसमें आपको, आप starting में भी और यह last में भी लगा सकता है, that is relation is equals to double quote में no follow आपको लिखना है, और उसके बाद में जो आपका anchor text होगा, वो आ जाएगा, या फिर अगर title है, तो वो आ जाएगा, और यह bracket close हो जाएगा, चीक है, तो जो normally internal link, external link का जो code होता है, उसी में ही यह no follow का tag लग जाता है, तो ऐसे आप देखेंगे, तो अब यहाँ पर क्या है, कि यह जो link है, जो कि इस web page पर है, उसे crawlers आगे follow नहीं करेंगे, चीक है, simple सा मतलब है, ऐसे ही आप और भी website explore कीजेगा, अब देखें, जैसे ही यहाँ पर no follow tag लगा हुआ है, ऐसे ही यहाँ पर do follow tag भी लगता है, लेकिन अगर मान लीचे कोई tag लगा ही नहीं है, मतलब कोई भी relation वहाँ पर नहीं define किया गया है, तो वो do follow ही माना जाएगा, do follow ही consider किया जाएगा, लेकिन अगर आपको no follow करना है, किसी भी link को, चाहिए वो external हो, चाहिए वो internal हो, तो उसके लिए आपको no follow लगाना पड़ेगा, चीक है ज पड़ी, क्यों हम एक ही चीज नहीं रख सकते थे, simple, क्यों नहीं कर सकते थे, do follow, no follow कि क्या जरूरती, तो देखिए, जैसा मैंना भी आपको बताया, कि जब भी आप किसी website को backlink देते हैं, तो आपका link juice transfer होता है उस website पर, लेकिन वो transfer तभी होगा, जब crawler वहाँ पर जिसको authority मिल रही है, जिसको value मिल रही है, उसके लिए तो ये चीज अच्छी है, लेकिन जिसकी value, जिसकी authority आगे transfer हो रही है, उसके लिए कहीं ना कहीं एक negative point हो सकता है, तो इसी चीज को control करने के लिए ये option दिया गया है, कि आप जब भी किसी website को back links दें, तो आप do follow भी कर स सकता है, अब सवाल आता है, कि अगर मान लीजे, आप back link दे रहे हैं किसी website को या किसी webpage को, तो कब आपको no follow और कब आपको do follow लगाना चाहिए, क्योंकि देखी, अब मैं ये अपने point of view से क्यों बात कर रही हूँ, क्योंकि जब हम किसी को back link देंगे और समझेंगे उसी इसक चाहिए, जो भी high authority websites हैं, जैसे कि मान लीजे, अगर WS Cube Tech पर मैं किसी का link देती हूँ, किसी का external link देती हूँ, जैसे for example Wikipedia का, या बिटेनिका का, या फिर ऐसी किसी website का, जिसकी authority already काफी अच्छी है, वैसे इसके लिए अलग से वीडियो आएगी, जहां पर हम page authority, domain authority, इसकी detail म बात करेंगे, इसको check करना भी सीखेंगे, तो ऐसी जो high authority popular websites हैं, उनको आपको do follow tag देना चाहिए, जिससे कि आपकी website पर अगर crawler आता है, तो उसे पता चले कि हाँ, ये reference दे रहे हैं, तो कही ना कही जो genuinely होती है, वो prove होती है, उसके अलावा, अगर ऐसी कोई website है, जहां से आपने कुछ भी copy किया है, या फिर मैं कहूं, उनका कोई content आप use कर रहे हो, तो ऐसे में भी आपको do follow देना चाहिए, तो कई बार ऐसा होता है, कि आप किसी website से content कुछ उठाते हो, चाहे मैं कहूं, blog के format में, images की format में, तो ऐसे में जरूरी हैं, कि हम उनको do follow backlink दे, तो अब इसी चीज़ को हम reverse में देखते हैं, कि हम कैसे किसी website से एक do follow backlink ले सकते हैं, क्योंकि तो यह obviously बात है कि हम no follow से पहले prefer करेंगे do follow को, क्योंकि do follow में हमारा link juice transfer हो रहा है, तो अब हम कैसे किसी का do follow चेक कर सकते हैं, तो इसके लिए कुछ चीज़ें जो आप ट्राय कर सकते है उसी के साथ ही अपनी website की authority को increase करने में हमें ध्यान देना चाहिए, वैसे इसके लिए हम detail में भी बात करेंगे, तो अपनी website की authority को increase कीजिए, spamming कम से कम कीजिए, तो जिससे आपकी कोई भी जो अच्छी websites हैं, वो आपको do follow backlinks ही दे, अब no follow की बात करें, तो देखिए अगर कोई ऐसी spamming sites हैं, या फिर मैं कहूं आप से जिनकी authority कम हैं, ऐसी कोई websites हैं, तो इनको आप no follow backlinks दे सकते हो, तो देखिए, mostly जब भी हम backlinks create करेंगे, तो ऐसे case में, mostly हमें no follow ही मिलेंगे, लेकिन हमें क्या target करना है, कि at least two third हमारे जो total backlinks create हो, जैसे मान लीजे, अगर मैं बात के हो, ये हमें target रखना है, थोड़ा सा मुश्किल है ये target क्योंकि do follow हर कोई अच्छी website हमें देती नहीं है, तो इसके लिए बहुत सारी techniques आने वाले हैं, तो इसलिए हम सिर्फ एक way apply नहीं करेंगे, एक ही चीज़ apply नहीं करेंगे, बलकि कई सारी चीज़ों पर हम try करेंगे do follow links बनाने के लिए, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, domain authority और page authority की, या फिर मैं कहूँ PA और DA की, तो ये होते क्या हैं, पहले तो ये समझेंगे, उसी के साथ ही क्या PA और DA, SEO के लिए important है, ये भी हम बात करेंगे, क्योंकि बहुत ही disputed topic है, और उसी के साथ आप किसी website की PA DA किस तरह से चेक कर सकते हैं, ये भी हम जानेंगे इसी वीडियो में, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं, तो आज बात करेंगे हम domain authority और page authority की, चीक है, एक काम करते हैं, domain और page को अलग करते हैं, एक बार authority की बात करते हैं, कि किसी website की है, किसी web page की authority आख 60 marks आते हैं, तो आप average हैं, अगर आपके English में मान लीज़े, अगर 40 marks आते हैं, तो आप बहुत ही below average हैं, और अगर आपके इतने से कम आ जाते हैं, तो आप fail हो जाते हैं, तो वैसे ही websites को एक marks दिये गए हैं, जैसे 100 में से मैंने एक website को marks दे दिये, कि इस website की performance wise अगर मैं बा तो मतलब 100 मैसे 90 मार्क्स मैं इस वेबसाइट को देती हूँ कि इतनी वेल्यू ये वेबसाइट करती है चीक है तो बहुत ही सिंपल लांगविज में हमने समझा अब डोमेन अथारिटी मतलब कम्प्लीट डोमेन की या फिर में बहुत ही सिंपली बोलू तो इस कम्प्लीट व पजो घच को और अबाँट अजर। अलग अलग वेल्यू रखتे हैं ऑफिर सिभाते क्यूंकि अबाँट यसपेज पहले तो कोई भी अर मेरे इंटर्नल लींक्स इक्टर्नल लिंक्स बहुत ही कम होंगे रोम पेज जो होगा उस पर मेरे सारे website के links मिल जाएंगे और जाद जो arrivals होंगे वो home page पर होंगे तो comparatively common understanding है कि हमारा जो about us page और जो home page है उन दोनों के authority अलग-अलग होगी तो एक particular page की authority को हम बोलते हैं page authority, very simple, अब सवाल आता है कि क्या domain authority और page authority matter करती है SEO के लिए या फिर मैं और भी simple इस बात को रखूँ कि अगर आपकी website की domain authority आपकी page authority अच्छी है तो क्या इससे आपकी rank बड़ेगी search engine results page पर तो देखिए इसका जवाब है ऐसा कोई relation नहीं है SEO के लिए अगर मैं बात करूँ कि अगर आप किसी website की domain authority मैं कहती हूँ 100 में से 100 कर देते हैं और आप उमीद करते हैं आप बोलता है कि इसकी domain authority 100 हो चुकी है या फिर इसकी बहुत अच्छी domain authority या page authority अब तो यह website पका rank कर जाएगी देखिए इस बात की कोई भी guarantee नहीं है ऐसा क्यों है तो देखिए Google ने कभी भी नहीं बोला है कि page authority या domain authority ये हमारे लिए matter करती है राइट बहुत सारे ऐसे factors हैं जो कि एक website को rank करवाने में help करते हैं उन में से domain authority page authority Google ने बिल्कुल साफ साफ मना किया हुआ है तो फिर जब Google ने मना किया है तो ये word आखिर आए कहां बहुत बार इसका नाम सुना होगा कई tools भी हम इस website से use करते हैं ये website है जो mostly deal करती है SEO related facts and rules बनाने में तो इन्हों ने एक term निकाली कि जो अच्छे अची websites थी कि उनको कैसे standardized करें कि ये website की value अच्छी है ये website कम value की है ये website बिल्कुल negligible value है इसकी तो उन्होंने एक unit discover कर दी यूँ कह दीजिए जैसे हम पानी को नापते हैं लीटर में किसी चीज की height नापते हैं हम inches में feet में meter में वैसे ही उन्होंने बोला कि पेज की authority हम check करेंगे या फिर एक page की value हम check करेंगे in terms of page authority या फिर एक website की check करेंगे in terms of domain authority so यह moz.com ने discover किया है ना कि google ने तो एक कोई भी private company बोलती है कि यह website अच्छी है यह website बुरी है क्या इस से google को फर्क पड़ता है नहीं पड़ता है अब सवाल आता है कि तो फिर हम इस domain authority page authority के बारे में बात क्यों कर रहे हैं और यह बात हमने पहले क्यों नहीं की यानि जब SEO का course शुरुआ थे तब हमने बात क्यों नहीं की क्योंकि देखिए इसका relation जो है domain authority और page authority का यह है हमारे backlink से या फिर मैं कहूं off page SEO से अब यहाँ पर जो हमारे यह moz.com है यह आखिर calculate करती कैसे है domain authority तो इसमें इस सवाल का answer चुपा हुआ है कि वैसे तो वो कहते हैं कि ऐसा कोई भी एक factor नहीं है जिसे हम consider करते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे factors हैं जिससे हम यह decide करते हैं कि यह जो website है इसकी authority यह होगी इस page की authority यह होगी but mainly वो जिस factor को consider करते हैं उसका नाम है number of backlinks right so एक website पर कितने और कितने quality backlinks बने हुए है यह एक measure होता है उनका जिसके according वो check करते हैं कि एक domain की authority कितनी होगी एक page की authority कितनी होगी यानि वो marks देते हैं different different websites को अगर मैं 2019 से पहले की बात करूँ तो इनका जो only focus था वो था सिर्फ number of backlinks पर लेकन 2019 के बाद में इनने जब पता चला कि इतनी ज़्यादा link spamming हो रही है लोग अपनी domain authority बढ़ाने के लिए लोग अपनी page authority बनाने के लिए हजारों backlinks जो है create कर रहे हैं एक मन्त में तो उन्होंने फिर इस चीज में एक statement दिया था moz.com ने ही कि हम सिर्फ backlinks पर focus नहीं करते हैं page authority चेक करने पर बलकि उन्होंने अपना थोड़ा system change किया और अब वो ये देखते हैं कि जो google का जो serp है उस पर क्या ranking आ रही है उस website की इस recording भी उसकी domain authority और page authority decide होगी यानि अगर ws.cube tech पर माल लीजे बहुत सारे 50-60,000 backlinks बने हुए हैं जरूरी नहीं है कि वही उसकी page authority बढ़ाएंगे इससे उसकी domain authority बन जाएगी ws.cube tech की बलकि वो actually check करेंगे कि serp पर कितना वो rank कर रहा है किन keywords पर rank कर रहे हैं उसके अलावा traffic इतना आ रहा है ये सारी चीजें भी calculate की जाएंगी तो एक conclusion इन सारी बातों का निकलता है कि अगर आपकी website की domain authority अच्छी है page authority अच्छी है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि वो website वो web page rank करेगा तो अब जरूर आपके mind में एक सवाल आया होगा कि जब domain authority page authority जरूरी है ही नहीं इतना हमारे website के लिए तो आकर हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे हैं तो देखिए इसके लिए मैं आपको simple सा जवाब देना चाहूंगी कि हम अपनी website की page authority, domain authority पे हो सकता है focus ना करें लेकिन हमें focus करना पड़ेगा उन websites की page authority domain authority पर जिन पर हम अपनी website का backlink create करेंगे दुबारा से repeat करती हूँ हम अपनी website की domain authority page authority को बढ़ाने में नहीं लग जाएंगे हम बलकी check करेंगे उन website की page authority या domain authority जहां पर हमें अपनी website के backlinks create करने हैं तो इसी लिए जब भी हम high quality backlinks की बात करते हैं तो उसमें mostly वैसे मैं यह नहीं कहती कि 100% हम इसी चीज़ पर ध्यान देंगे लेकिन काफी जो हमारा ध्यान होगा यह होगा कि अगर मुझे एक website को choose करना है कि इस पर मैं अपना backlink create करूँ या नहीं करूँ इस पर मैं अपनी website का link post करूँ या नहीं करूँ तो उसके लिए मैं उसको judge कैसे करूँ तो मैं वहाँ पर एक standard ले सकती हूँ कि यहां भी domain authority इतनी होनी चाहिए page authority at least इतनी होनी चाहिए तभी मैं backlink बनाऊंगी इस website पर तो उस चीज को calculate करने के लिए हम domain authority और page authority का use करेंगे तो आई होब यह आपको idea clear हुआ होगा कि page authority, domain authority कितनी important है SEO में और कितनी useless है तो confusion बिल्कुल भी नहीं रखना है क्योंकि अभी मैं मना कर रही हूँ page authority, domain authority पर focus करने के लिए लेकिन आगे जब हम link building करेंगे तो उस time हम जब भी back links create करेंगे तो हम हर website का D.A.P.A. जरूर check करेंगे आप चलिए कुछ ways देख लेते हैं जिससे आप किसी भी website का D.A.P.A. चेक कर सकते हैं तो देखिए इसके लिए simply हमें टाइप करना है domain authority checker moz ये करने के बाद मैं देखिए first moz ही आ जाएगा वैसे और भी कई सारे tools है क्योंकि देखिए जब moz ने ये निकाला ना कि domain authority ऐसे check होती है या फिर page authority ऐसे check हो सकती है तो और भी जो कही famous websites थी उन्होंने अपने कुछ अलग checkers निकाले जैसे मैं आपको कुछ के important के नाम बता देती हूँ फिर हम वापिस दरा जाएंगे जैसे आप देख सकते हैं AHREFS ने भी ये निकाला है जिसमें website authority checker उसको बोला है domain authority को website authority नोंने नाम दिया है उसके अलाब आप देखेंगे तो small SEO tools में भी आपको ये मिल जाएगा तो ऐसे कई सारी आपको websites मिल जाएंगी जो आपको अलग-अलग तरीके से website की D.A.P.A. चेक करेंगे लेकिन मैं यूज कर रही हूँ moz.com आप भी इसका यूज कर सकते हैं पर एक domain name add करना है तो चलिए कोई website open कर लेते हैं जैसे मैं amazon.in यहाँ पर टाइप करती हूँ तो obviously इसका काफी अच्छा इसकी domain authority होगी तो मैं इसको analyze यहाँ पर हम click करेंगे और देखेंगे तो इसकी domain authority है 92 और अभी आप देखेंगे तो linking root domains यानि ऐसे domains जो कि इस website पर link कर रहे है वो है 197.6k and ranking keywords मतलब कितने keywords पर यह rank कर रही है तो करीब वरी 3 lakhs keywords पर यह rank कर रही है और spam score मतलब यह spam score भी बताता है और आपको और भी कई website पर मिल जाएगा कि कितने percent इस पर spam है यानि 100 में से आप देख लीज़े तो 28% इस पर spamming की गई है आप spamming में बहुत सारी चीज़ आती है link spamming आ जाएगा keyword spamming आ जाएगा so 28% यहाँ पर बताया हुआ है okay तो domain authority 92 आ रही है उसके अलावा different pages को देखोगे जैसे linkedin की आप देख लो तो 99 है google play store की देख लो तो 99 है microsoft की 99 है तो यहाँ पर यह domain authority आ रही है उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं एक extension भी है जिसको आप download कर सकते हैं जिससे आपके surf पर मतलब ऐसे आपको एक-एक website की d.a.p.a. check नहीं करनी पड़ेगी तो जब भी हमें off page करना होता है किसी भी website का तो हम यह जो extension है वो उस time के लिए हम put कर लेते हैं अपने search engine पर देखेगा आप उसके बाद में क्या होगा तो जैसे मैं do Moz bar है Moz bar इस extension का नाम है जो Moz नहीं develop किया है यह करने के बाद मैं मैं इसको active rate कर देती हूँ already मेरे installed है तो मैं इसको बार पर manage करके और मैं इसको activate कर देती हूँ इनेबल करने के बाद मैं जैसे ही मैं यहाँ पर इसकी refresh कर लूँगी एक बार तो यह देखेए अब यहाँ पर जो Moz bar है वो मेरे SERP पर लग चुका है और इसकी PA DA जो है वो यहाँ पर आ रही है तो यह देखिए हम मैंने login कर लिया है यहाँ पर completely free है यह तो इसकी PA और DA इन pages की देखो यहाँ पर आ रही है तो off page जब भी आप करेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया है कि हमें calculate करना पढ़ेगा कि किसकी PA किसकी DA कितनी है क्योंकि उसे recording हम ध्यान रखके ही backlinks बनाएंगे तो यहाँ पर आप देखिए इस तरह से ही सबकी DA PA आ रही है तो बिना किसी URL को एक-एक को कापी करके आप paste करेंगे mods.com पर और फिर चेक करेंगे तो इससे बैटर यह देखिए extension यहाँ पर आ चुका है ठीके YouTube का भी आ रहा है तो यह extension काफी अच्छा है लेकिन again confused आपको बिल्कुल नहीं होना है अगर कोई आपको कहे कि बस अपने page की authority आप अच्छी कर लो अपनी domain authority अच्छी कर लो और इसी से ही आपकी ranking बढ़ जाएगी देखिए ऐसा नहीं होता है अगर ऐसा होता तो हम सिर्फ और सिर्फ off page की बात करते हैं और सबसे पहले मैं आपको off page कराती और मैं बोलती है कि वागी सारी चीजने छोड़ो content को छोड़ो, आप सारी चीज़ें छोड़ो, आप सिर्फ off page पर focus करो, अगर ऐसा होता तो मैं पक्का यही आपको बात करती, देखें ऐसा बिलकुल भी नहीं है, page authority को बढ़ाने के लिए, domain authority को बढ़ाने के लिए, जादर जादा back links लोग बनाते हैं, जो की सही नहीं है, ultimately वो designed है, क्या यह matter करता है SEO के लिए, यह सारी बाते हम करेंगे, और साथ ही website के एक बहुत ही important structure, जिसे कहा जाता है, silo structure, इसकी भी हम detail में बात करेंगे, इसी एक वीडियो में, यह कुछ ऐसे concepts हैं, जो की आज के time में बहुत जादा important हैं, तो इनके बारे में भी बात करना बहु architecture, यानि एक website की hierarchy कैसी है, एक website का structure कैसा है, कैसे उसमें pages attached है, क्या यह चीज भी matter करती है, कि हमारी website की rank कितनी अच्छी है हमारे serves पर, तो देखिए इसमें आपको बहुत ही simple सा example देना चाहूंगी, कि आप चाहते हैं कि आपका घर है, और आपके घर में जो भी audience आए, जो भ वो भी काफी अच्छे से move कर पाए, काफी अच्छा उसको आपका घर लगे, तो ऐसे में जब हमारी website, जो एक तरह से आप अपनी website को अपना घर मानिये, तो अगर हमारे घर का map, अगर हमारे घर का structure कह सकते हैं, अब यहां पर मैं site map की बात नहीं कर रही हूं, मैं यहां पर क्या होगा, एक visitor के लिए भी, as well as crawler के लिए भी, मेरे घर में move करना और उसको अच्छे से समझना बहुत आसान हो जाता है, और already हम SEO के goals की बात कर चुके हैं, कि सबसे पहले तो हम audience के experience उधाने पर ध्यान देते हैं, दूसरा हम यह ध्यान देते हैं, कि search engine के जो crawlers हैं, वो ह ऐसे तो एक website की hierarchy होती है, जो उसका architecture होता है, वो कई type से हो सकता है, लेकिन एक structure ऐसा है, जो SEO के point of view से सबसे ज़्यादा optimum माना जाता है, और हम mostly यही recommend करते हैं, developer को या फिर website बनाने से पहले भी हम यह recommendation देते हैं, कि आपको अगर website की hierarchy design करें, architecture उसका design करें, तो वो silo structure में हो करने वाले हैं, detail में, और यह क्यों important है, क्यों आपको इसको adapt करना चाहिए, यह भी हम जानेंगे, क्योंकि जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, जब तक आप किसी बात से खुद convinced नहीं है, उस चीज़ पर believe मत कीजिए, चीके, सो सबसे पहले देखते हैं कि silo structure क्या होता है, लेकिन उससे पहले भी आपको कुछ जो एक basic structure होता है, flat structure होता है, उसकी हम बात करेंगे, तो देखे, सबसे पहले हम देख रहे हैं, flat structure, तो देखे, flat structure बहुत ही simple कि, सबसे पहले हैं यहाँ पर homepage, तो देखे, यह हो गया हमारा homepage, अब इस homepage से, काफी सारे pages यहाँ पर, इस homepage से connected है, अब जैसे मैं यहाँ पर एक बहुत simple सा example लेने वाली हूँ कि जैसे मान दीजे मेरी एक website है वो different different IT courses के बारे में है और उन IT courses में से जैसे python एक मेरा IT course हो गया, उसके अलावा android हो गया उसी के साथ में digital marketing हो गया, digital marketing के बाद में यहाँ पर web development हो गया और जब फिर उनकी भी further categories आजाएंगी जैसे digital marketing में SEO हो जाएगा, SMO हो जाएगा और यह further pages यहाँ पर बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे यहाँ पर content आता जाएगा, यह pages यहाँ पर बढ़ते जाएंगे तो यह जो यहाँ पर structure आप देख रहे हैं, इसे हम कहते हैं flat structure, यानि यह structure कैसा है flat, कि home page से हमारे कई सारे pages जुड़े हुए है और वो one by one ऐसे एक line आई हुई है, मतलब काफी flat एक line यह चलेगी, अब यह तो है हमारा flat structure, लेकिन जैसे मैं आपको बोला कि सबसे best जो structure होता है website का, अगर मैं SEO की बात करूँ तो वो होता है silo structure, तो चलिए उसको देख लेते हैं कि वो कैसा होता है, तो देखे यह हमारा silo one है, अब slow one का मतलब क्या होता है, तो देखे इसकी ठोड़ी से अगर history देखी जाए कि slow word का मैं मतलब आपको बताऊं, तो क्या होता था कि जो European countries होती थी, उसमें जानवरों को खाना खिलाने के लिए कुछ ऐसे बड़े-बड़े गड़े बनाये जाते थे, कुछ ऐसे बड बड़े pits बनाये जाते थे, जो जमीन में बहुत अंदर तक जाते थे, उन घड़ों में वो चारा भर देते थे, उन जानवरों के लिए खाना भर देते थे, जिसे वो खाना महाँ पर safe रहता था, warm रहता था, यानि ठंडा, बहुत जादा नहीं होता था, महाँ पर बहुत और खड़ा है, उसके अलावा ये इस तरह से ही बहुत सारे silos हम अपनी website में बनाएंगे, अब silo क्या होगा, silo मतलब एक particular topic, एक particular genre, जैसे मान लीजे, मेरी जो पूरी website है, वो for example, say, IT related courses की है, अब IT में जैसे एक silo मैंने बना दी, वो हो गई DM की, दूसरी मेरी जैसे मान ल development की हो गई, उसी के साथ में एक और मेरी हो गई, जैसे मान लीजे, web development की, तो इस तरह से ये multiple silos यहाँ पर prepare हो चुकी है, अब फिर DM में जैसे मान लीजे, SU का page बनेगा, तो वो एक अलग हो जाएगा, उसके अलावा, SMO का एक page बनेगा, तो वो ये एक अलग हो जाएगा, ल ये DM के बारे में है, और इस DM में मुझे SU का page मिल जाएगा, SMO का page मिल जाएगा, उसके अलावे email marketing का मिल जाएगा, तो इसी तरह से ये multiple pages में यहाँ पर बनाती गई, और वो सब की category क्या है, DM की, उसी के साथ ही जो दूसरी मेरी category है, जिससे silo 2 हो गया, वो Android development से related हो गया, त Android development में भी मेरे को जैसे flutter चाहिए, या फिर और कोई इससे related कोई भी topic हो, वो अलग-अलग pages में आ जाए, लेकिन वो किससे linked हो, वो इस silo से ही linked हो, उसके अलावा जो मेरा दूसरा silo है, जैसे web development से related आ गया, तो different languages, different technology, जो की web development में use होती है, उनके में pages, उनके post में इसी category मे बनाऊ, तो अब इससे क्या होगा, कि मेरा एक specific structure हो गया, कि सबसे पहले मुझे homepage बनाना है, homepage में फिर मेरे को further categories बनानी है, उन categories के बाद में मेरे को कुछ further section बनाने है, और ये जो pages है, इनके भी आगे further pages बन सकते हैं, तो इसको थोड़ा सा simplify कर देते हैं, देखें कुछ इस आप देख सकते हैं, तो सबसे पहले ही आपका homepage हो गया, homepage पर कुछ जैसे हमारे sections हो गया, sections चीक है, जैसे section में, जैसे मान लीजे, courses का हमने अलग section बना दिया, courses के बाद में हमने जो internship हो गई, उसका हमने एक अलग section बना दिया, उसके साथ में, अगर मान लीजे, कुछ recorded lectures हैं वैसे ही इसमें भी हमने जैसे मान लीजेते कर hacking डाल दिया, web development डाल दिया, additional marketing डाल दिया, फिर हमने और यहां पर category बनाए और अब इसके अंदर जो further categories होंगी, जैसे additional marketing में ऐसी हो जाएगा, ऐसे में हो जाएगा, वो post यहां पर create हो जाएगे, तो यहां पर आपने देखा कि क्या किया हमने कि एक homepage बनाकर उस homepage में कई सारे pits बनाए, कई सारे खड़े बनाए, तो अगर एक person आता है जिसको DM से related information चाहिए, वो DM वाले खड़े में, यान DM वाले सिलो में, या DM वाले section में जाएगा और वहां से वो आगे से आगे उसको चीज़ें मिलती जाएगी, चीक ह अब यहां पर क्या चीज़ है, अब यह common understanding है कि हमारा जो homepage है, उस homepage पर link दिया होगा sections का, यानि silos का, फिर उन silos में categories की linking होगी, फिर उसके बाद में अदर अदर जो post हैं, pages हैं, उनकी यहां पर linking होगी, लेकिन यह जो pages हैं, यह आपस में भी link दे सकते हैं, चीक है, ऐसा नही हम इनकी internal linking भी करेंगे, लेकिन जो priority पर, जो homepage से, जो direct link जो यह sections होगे, यह कुछ हम silos मना देंगे, उसके अंदर कुछ categories डाल देंगे, अब चलिए मैं आपको लेचलती हूँ, website पर और दिखाती हूँ मैं किस तरह से यह basically linking की जाती है, आप देखिए इसके लिए जो best example मैं देना चाहूंगी, वो है Udemy, चीक है, Udemy पर आप देखेंगे, तो काफी अच्छा है, यह जो silo structure है, यह बना हुआ है, अब इसमें, देखिए थोड़ से difference भी मैं आपको बताऊंगी, कई बार आप किसी website पर जाएंगे, और आपको लगेगा, कि यहां पर तो silo structure है, बट एक page open हो जाएगा, ठीक है, अब यह development का यहां पर एक page है, और इस page में आप देखेंगे, तो और further pages, जो की इस section से related है, जैसी development से related page है, तो इसमें web development, data science, mobile development, related जो हमारे courses है, वो attached है, अब यहां पर इसको check कैसे किया, कि देखिए जो development, यह जो हमारी category है, इसका page available है, अगर म page नहीं होता, सीधा यहां पर जो इसकी further category है, उसका page यहां पर indicated होता, अब देखिए, अगर मानिचे development में भी, मैं web development पे click करती हूँ, तो भी, तो यह development वाला course है, इसमें भी different, different जो हमारे pages है, वो यहां पर attached है, तो यह complete silo structure, जो की अभी हमने देखा, कि एक silo है, यानि सब से पहले, development category आ गई, section आ गया, एक genre आ गया, उसके अंदर हमारी जो अलग-अलग developments है, like web development है, data science है, mobile development है, उनकी अंदर भी further sections है, उसी के साथ ही मैं example आपको देना चाहूँगी, WS Cube Tech का, इसमें भी आप देखेंगे, तो यह देखें, यह हमारा home page है, home page में, अब आप यह different, training का page है, तो training का page अगर मैं यहाँ पर open करूँ, तो training का page यहाँ पर open हो जाए, और फिर इस page में different, different आप देखेंगे की courses है, जो की training से related है, उसी के साथ ही जैसे अगर मैं internship की बात करती हूँ, तो internship का यह एक अलग page open हो जाएगा, और सिर्फ इतना ही नहीं, इस training में भी other categories य training करते जा रहे हैं, जो उसी topic से related है, अब यह क्यों जरूरी है, इसका फायदा कैसे और क्यों हमें मिल सकता है, सबसे पहला फायदा, सबसे पहला जो importance है, silo structure का, वो है better user experience, और इसी के लिए ही हम SEO कर रहे हैं, यह हमारा main goal है, तो आपकी जो audience है, उसके experience better होगा, क्योंकि जै के बारे में जानना चाता है, Google Ads के बारे में जानना चाता है, तो उन further pages पर वो जा सकता है, जैसे आपने देखा होगा YouTube पर, YouTube पर हम क्या करते हैं, channel बनाते हैं, channel में फिर हम playlist बनाते हैं, उन playlist में हम further जो videos हैं, वो add करते हैं, तो इसी तरह से ही जो chain बनता है, यही आपको follow कर है, उसके अलावा यह आपकी website में create करते हैं keyword relevancy, क्योंकि यह बात हम बहुत बार कर चुके हैं, कि relevancy of your internal links बहुत जादा जरूरी है, तो अगर आपका एक page, दूसरे page से आप उसको connect करवा रहे हैं, या फिर further category में डाल रहे हैं, तो उनकी जो keyword है, वो relevant वहां पर होने दूसरे page को मिलेगा, just because of keyword relevancy, तो अगर मान लीजे, उस category में से कोई एक page अगर अच्छी rank उसकी हो जाती है, तो उसका फायदा definitely हमारे दूसरे page को मिलेगा, उसी के साथ जब आप अपनी website के backlinks create करेंगे, तो suppose कर लीजे, अगर मैं एक page का backlink करती हूँ, क्योंकि आगे वैस जो unintentionally आपके backlinks create हो जाते हैं, मतलब कोई person आपका content उसको अच्छा लगता है, तो वो आपके backlinks create कर देता अपनी website में, तो ऐसे case में वो किसी web page का ही link create करते हैं, तो अगर मान लीजे, आपका silo structure है, और उस backlink के through traffic आपके एक page पर आता है, तो वो further content में आगे move कर सकता है, त तो इसका definitely benefit आपको मिलेगा कि जब भी user आपकी website पर आएगा, या आपकी किसी भी page पर आएगा, चाहे किसी भी source से वो आए, वो आगे further आपके content में move कर सकता है, और इसी वजा से best चीज यह होगी कि हमारे website का कोई भी content overlooked नहीं होगा, यानि ignore नहीं किया जाएगा, क्योंकि स सभी जो pages हैं, सभी जो post हैं, एक category के वो एक दूसरे से connected है, और इसी वजा से आपकी जो internal linking है, वो काफी easy हो जाएगी और काफी effective भी रहेगी, आप सवाल आ रहा है कि आखिर ये silo structure हम create कैसे करें, तो देखिए WordPress के लिए इसका कोई as such plugin नहीं है, inbuilt ऐसा कोई function नहीं है, जिस टाइम से ही आपको अपनी hierarchy बिल्ड करनी होगी, जो हमने इस वीडियो में समझा कि इस तरह से आपको silo structure बनाना है, वैसे ही आपको manually follow करना पड़ेगा, और अगर मैं बात करूँ non-wordpress website की, तो SME website बनाने से पहले ही, क्योंकि जितना जल्दी हो हम अपने developer को guide कर दें, कि आ एक बात मैं add करना चाहूंगी, जो जितने भी methods आते हैं, जैसे आज एक चीज जो SEO के लिए अच्छी है, हो सकता है वो कल अच्छी ना हो, तो अभी जैसे इस time के अगर मैं बात करूँ, तो silo structure काफी importance दे रहा है SEO को, और उसी के साथ साथ काफी proven ये चीज आ रही है, कि जि जो चीज काम कर रही हो, वो कल ना करें, तो इसी लिए time to time खुद को update रखिएगा, कि क्या चीज चल रही है market में, या क्या नहीं, तो जैसा कि आपको पता है कि ये हमारा complete SEO course चल रहा है, तो उस SEO course में हम आचुके हैं, आफ पेज SEO में, और आफ पेज SEO की link building strategy एक, आज हम इस वीडियो में discuss करेंगे, और वो strategy है search engine submission, देखिए, अलरड़ी हम बात कर चुके हैं, कि जो भी आफ पेज SEO होता है, वो आपकी website के बाहर जाकर होता है, मतलब website पर आपने content अच्छा ढाल दिया, उसकी सारी जो technical difficulties थी, वो आपने कर दी तो वह सारा आपका on page आ गया, लेकिन उस website को बाहर लोगों को उसके बारे में बताना, different different sites को उस website के बारे में बताना, या फिर ही मैं कह सकते हूं कि अपने घर से निकल क और अपने घर की publicity करना वैसे ही अपनी website से तोड़ा दूर जाकर और अपनी website की ही publicity करना is known as off-page SEO, तो off-page SEO की जो link building है, जहां पर हम different different, या फिर मैं कहूं कुछ, जहां पर हम कुछ अच्छी high authority websites पर अपनी websites के link generate करेंगे, तो उसके लिए एक बहुत ही important strategy है, that is search engine submission, search engine submission जैस तो जैसे Google को हमने अपनी website submit की Google search console से, देखिए आपने सिर्फ Google का नाम सुना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे search engines है, जो जिस पर मैं यह तो नहीं क्याती कि Google जितना ही, लेकिन हां काफी अच्छा घासा traffic आता है, इसके लिए एक वीडियो आई थी, जहां पर मैं आपको top 10 search engines के अगर मैं बात ना करूं, तो कम से कम ऐसे 1000 search engines आपको मिल जाएंगे, किसी पर यह कह सकते हैं कि किसी पर बहुत जादा traffic है, किसी पर बहुत कम traffic है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि हम अपनी website को introduce नहीं करेंगे, उन search engines पर, वो हमें करना पड़ेगा, उससे होगा, यह कि different search engines पर ही, भली मैं कहूं, मंतली अगर एक या दो भी traffic मेरी website तक आता है, तो मेरे अची चीज होगी ताई, ऐसे में top search engines की बात करूं, तो आपके पास Google तो ही, of course, Bing है, Yahoo है, Baidu, Baidu, जो कि Chinese अगर आपकी audience है, और ऐसी कोई website है, जो जहां पर आप चाइना के लोगों से का कोई इस तरह का business है, जो कि आप वहां service प्रवाइड करते हो, तो यंडिक्स आपके लिए अच्छा option हो जाएगा, इसके लावा डगडगो है, बाकी मतलब बहुत सारे search engines है, तो उन search engines पर हम अपनी website को submit करेंगे, अब देखिए, एक simple तरीका है, कि एक-एक search engine आप देखो और उसको आप submit करो, चीक है, गूगल पर आप अपनी website कैसे submit करते हो, वो आप करते हो, गूगल search console से, तो गूगल search console का एक अलग से ही complete course में आपके लिए लेकर आओंगी, लेकिन मैं यहाँ पर Google search console का भी बता दूँगी, कि यहाँ पर simply एक code आता है, जो कि आपको अपनी website म पर हमें submit करना है, तो मैं आपको एक ऐसी website बता रही हूँ, जहाँ पर आपको सारे search engine मिल जाएंगे, और एक साथ ही आप अपनी website को वहाँ submit कर पाएंगे, तो चलिए फिर ब्राउजर पर चलते हैं, तो देखिए, इसके लिए जो मैं website यूज़ कर रही हूँ, उसका नाम ह है, free web submission, okay, free web submission जो है, आपको use करना है, यह आप normally google पर type करेंगे, यह फिर freewebsubmission.com भी type करेंगे, तो यह जो first website आपके यहाँ पर open हो रही है, that is, अब इसमें क्या है, कि हमारे major search engines हैं, जैसे आप देखोगे, google है, bing है, index है, quant है, उसके अलावा, बहुत सारे यहाँ पर search engines है इनको आप क्या गर सकते हो, consider कर सकते हो, अब देखिए, इनमें हम एक साथ ही, जो 50 search engines है, इनमें को 50 के 50 हो में एक साथ हम अपनी site submit कर पाएंगे, simply step से, यहाँ पर आपके यह देखिए, यहाँ पर search engines है, चीक है, तो इनमें साथ हटा सकते हो, उन-उनको untick कर सकते हो, जो आ पता, आप देखिए, गूगल बिंग यंडेक्स के बारे में, मैं तो जानती हूं, कि यह मतलाब अच्छी sites हैं, लेकिन के बारे में, जैसे मुझे नहीं पता, तो आप इसको open करेंगे, तो यहाँ पर आप इसकी DA देख पाएंगे, तो देखिए, अगर search engines हैं, तो इसमें आप DA पर ही focus कीजिए, ना कि आप PA पर, यानि page authority पर focus नहीं करना, क्योंकि यह तो वो web page जहां पर मुझे बताया जा रहा है कि कैसे submit करना है, मुझे यह search engine पर, लेकिन DA आप देखिए, तो 84 DA है, उसके अलावा एक और चीज जो आपको consider करनी है, वो is spam score, so spam score 1% ही है, तो target आ अच्छा हो, उतना बेटर होगा, लेकिन आपको एक idea generally लगी जाएगा, कि जब Google का 100 आप 99 आप माल लीजे, तो हम target लेकर चलते हैं, कि जो 70 से उपर हमारा, जिनका DA होगा, उनी पर ही हम अपनी website को submit करेंगे, ठीक है, देखिए, हर एक search engine पर आपको website submit नहीं करनी है, क्योंक इसकी DA आजेगी, तो DA इसकी 62 है, spam score इसका 16% है, तो आप अपने according एक बार इसको check कर सकते हो, चीक है, अगर माल लीजे, आपके पास options कम बचने हैं, तो आप अपने according देख सकते हो, चीक है, लेकिन मेरा target यह होता है, कि मैं 70 से कम, जो भी ऐसे search engines होते हैं, उनमें website submit नहीं कर तो जैसे अब इसका जो DA है, वो 84 है, तो देखिए, search engines के case में, एक जी note कर लीजेगा, search engine के case में, आपको उनही search engines पर website submit करनी है, जिनका जो DA है, या डोमेन authority जो है, वो 50 या 60 से जादा हो, देखिए, वैसे तो मैं suggest करूँ कि आपको 70 से जादा वाले लेने चाहिए, लेकिन देखिए, बहुत ही कम search engines है, जिनका DA बहुत जादा अच्छा है, मतलब कह सकते हैं, तो 50 या फिर 60 से जादा जिनका अच्छा हो, मतलब DA, उनको ही आप consider कीजिए, तो एक एक जो यहाँ पर दिया हुआ है, उसको आप open कर सकते हैं, और within like one second यह चेक हो जाएगा, अभी तो net थोड़ा सा slow है, तो आप यहाँ पर starting में आप देखिए, तो देखिए, DA इसका 30 है, तो मैं इसको अपनी जो यह list है यहाँ से हटा दूँगी, यह करने के बाद में, अपना selection करने के बाद में, आपको अपनी website का URL यहाँ पर put करना है, जिसे मैं example के तौर पर आपको बता र आपको डालना है, तो मैंने जैसे यह mail address एक बार डाल दिया, कोई भी working यहाँ पर डाल सकते हैं, जिससे कि अगर कई सारे जो search engines होते हैं, वो आपकी email ID पर confirmation mail भेजते हैं, तो इस recording वही यहाँ पर आपको email ID डालनी है, जो की मतलब working हो, ठीक है, उसके अलावा, terms and condition पर आपक करना है, एक यहाँ पर option है, that is include your site map, क्या आप अपना site map भी यहाँ पर include करना चाहते हैं, तो देखिए, यह team आपको suggest तो नहीं करूँगी, लेकिन क्योंकि Google पर हम submit कर चुके हैं, Bing पर हम कर चुके हैं, यंडेक्स पर हम कर चुके हैं, तो इन पर already site map हमारा चला गया है, तो आप इसको अपने according, untick कर सकते हैं, तो आप इसको अपने according चूज कर सकते हैं, यह करने के बाद में आपको simply submit your site पर करना है, click, तो अब यह यहाँ पर बूच रहा है, verification required, जो कि इस site कही है, तो मैं अपनी mail ID है, वहाँ पर इसको verify कर दूँगी, अब इसके बाद में यह यहाँ पर जो search engine पर हमने submit किया है, वो यहाँ पर आ गया है, तो success मतलब complete हो चुका है, बिंग है, तो बिंग पर हमें click to complete यहाँ पर करना पड़ेगा, और जो भी information यह मांग रहे हैं, आप इनको दे दीचे, एक बाद देख लेते हैं, कि क्या information यह मांग रहे हैं, तो ज इसको भी complete करना ही पाऊंगी, लेकिन जैसे मैं आपको बता है, कि Google Search Console का complete tutorial में आपके लेकर आने वाली हूं, तो उसमें सारी चीजन हम A to Z सीखेंगे, तो यह देखिए, सारे यह सब को success हो चुका है, जो CTDAS पर submission failed हो गया, तो कोई नहीं है, एक नहीं हुआ तो हमें कुछ पर जाएगा, यह करने के बाद में, अब यह जो हमने आपर प्रिसे सब्मिट किया है, इससे हमारे जो मोस्ती कुछ मतर जो search engines है, जहां से हमें कुछ ट्राफिक मिल सकता है, जिनका DA थोड़ा सा strong का, वहां पर हमारी website सब्मिट हो चुकी है, देखिए, सब से important जो में major search engines है that is Google, Bing, Yahoo, Baidu, Yandex, यह जो कुछ top 5 है, इन में तो जरूर अपनी website को जरूर सब्मिट कराईएगा, और बाकि यहां पर मैं आपको कुछ examples दे दिये हैं, बाकि आप कई बा, वैसे कई लोग ऐसा suggest करते हैं, कि आप normally जो पूरी लिस्ट है, मतलब 100-200 search engines पर आप सब्मिट कर द हैं, तो I hope, एक idea आपको लग गया होगा कि search engine submission क्या होता है, कैसे हम इसको process करते हैं, इसे तरह की बहुत सारी strategies हम लाने वाले हैं, इस link building में, क्योंकि complete course चल रहा है, तो एक भी चीज आप से नहीं रहेगी, so playlist का link मिल जाएगा, आपको description box है, जहां पर हमारा complete SEO course चल रहा है, and make sure करें, एक भी video आपसे miss ना हो, क्योंकि देखिए, यह जितने भी tactics हम अभी करेंगे, जैसे मैं आपको checklist बताई थी, कैसे link build हम कर सकते हैं, तो उसमें से जरूरी नहीं है, सारी आपको process करनी है, कुछ आप अपने business के according, अपने business का ध्यान रखें, अपने genre के according, आप उनमे है, free classified submission, यानि classified, classified का मतलब आप समझ रहें कि advertisements, तो कुछ हमारे business से related, हम advertisement post करेंगे, ऐसी sites पर, जो कि allow करती हैं, कि हम वहाँ पर अपने product को, या अपनी service को list करवा सकें, तो जिनका भी business है, उनके लिए, यह जो strategy है, यह बहुत ही amazing है, लेकिन देखिए, पहले ऐसा होता था कि हर website पर हम अपना link जो है, attach कर सकते थे, लेकिन अभी वो चीज कुछ site से जो है, खतम हो चुकी है, तो मैं आपको वो भी बताती जाओंगी इस वीडियो में, और साधी कैसे आप कुछ अच्छी websites ढून सकते हैं, जहां पर आप अपने business related products, या पे services, वहाँ पर post कर सकते है देखिए, free classified submission में आपको एक चीज याद रखनी है, कि अगर आप अपना कोई product, अपनी कोई service post कर रहे हैं, किसी भी platform पर, जैसे आपने majorly आपने सुना होगा, OLX के बारे में, quicker के बारे में, तो वहाँ पर आप post कीजिए, लेकिन बस इतना आपको ध्यान रखना है, कि ऐसा ऐसा आपको नहीं करना है, quantity पर focus नहीं करना है, बलकि आपको mainly वहाँ पर focus करना है, कि कैसे हम better तरीके से represent कर पाएं, अपने product को या हमारी service को, चीक है, क्योंकि देखिए, again, जैसे मैं बता चुकी हूँगी, कैसे quality backlinks आपको बनाने है, तो आपको quality पर ध्यान देना है, ना क quantity पर, अब मैं आपको ऐसा suggest नहीं करती कि आप कम से कम एक दिन में 50 आप classified बना दीजे, नहीं, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, अगर आपकी नई website है, तो देखिए, नई website के जब इतने सारे links create होंगे, तो obviously वो spam account होंगे, क्योंकि अभी आपकी website नहीं है, क्यों इतनी जल्दी इसके back links बन रहे हैं, यह obviously एक doubting case आता है, अगर आपकी थोड़ी पुरानी website है, तो मैं आपको suggest करूंगे, आप 15, 20, 30 भी एक दिन में कर सकते हो, लेकिन अगर नई website है, तो मैं आपको suggest करूंगी, कि free classified भी आपको limited करना है, तो चलिए, सबसे बहले browser पर चलते हैं, देखते अच्छी site है, यहां पर आपको actually sites आपको मिल जाएंगी, उनका DAPA भी मिल जाएगा, तो देखिए, classifieds के case में मैं आपको suggest करूंगी, ऐसी site पर ही आपको अपनी product को या अपनी service को list कराना चाहिए, जिसका जो DA है, वो 50 से उपर हो, और जितना maximum होगा, उतना आपको पहले achieve क करना है, जैसे मैं OLX की बात करूं, कुईकर की बात करूं, तो इनका DA काफी अच्छा है, तो पहले आप इन पर बना सकते हैं, काफी सारे classifieds इन पर आप पोस कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, यह करने के बाद में आप फिर दूसरी sites पर आ सकते हैं, तो अब हम यह वाली जो site है, इसका नाम आप देख लिजेगा, webhospitality.com, वैसे आप कोई और भी website आप देख सकते हैं, जहां पर आपको इस तरह से list मिल जाए, और फिर आप जब भी classified create करें, उससे पहले उस website की DAPS जरूर चेक कर लेना, मैंने इसके लिए यह extension लगा रखा, इसको मैं तब ही enable करती हूँ तो देखें, यहां पर आपको काफी सारी sites मिल जाएंगी, जिनकी 50 से उपर है, जैसे आप देख सकते हैं, आप देखें, यह नीचे जो है, सबसे नीचे यह Indian classified submission आ रही है, तो इसमें आप देखें, काफी सारी sites है, इनका यहां पर DA दिया हूआ है, QUICKER है, OLX है, उसके इसके बाद में आप जैसे मानली भी हर साइट को चेक करती हूँ, कि उसका DA कितना है, तो देखें, इसका DA 90 है, स्पैम स्कोर 1 परसंट है, तो यह इस पर आप मतलब कंसिडर कर सकते हो, इसमें आप अपनी country से लेक्त कर दीचे और classified यहां पर आप सब्मिट कर सकते हो, उसके इसमें बाद में आप जैसे मानली जे अगर मैं USA की बात करूं, तो UK की जो टॉप लिस्टिन है, उनमें भी आप सब्मिट कर सकते हो, इसा होई compulsory नहीं है, बट अगें यह चीज़ डिपेंड करेगी आपके बिजनस पर, आपके बिजनस के टाइप पर, आपके सर्विस के ठीक है, आप देखें, आप देखें, ग्लासिफाइड जो है, यह बेसिकली प्रॉपर्टी के लिए है, तो अगर आपको जैसे अभी तो जैसे मुझे इसके बारे में पता है, लेकिन आपको नहीं पता, तो आप इस साइट को ओपन करके देख सकते हैं, कि आखर यह जो साइट है, यह किस बारे में है, तो देखें, क्लासिफाइड यहां पर हम देख लेते हैं एक बार, तो कैटिगरी में आपको तपता चल जाएगा, तो देखें, यहां पर काफी सारी चीज़े हैं, not just the property or something, तो इसलिए मैं इसको मतब कंसिडर कर सकती हूँ, उसके सेम ही तरीका होता है, तो मैं इसमें एक बार आपको बता देती हूँ, तो सबसे पहले आपको लॉग इन रजिस्टर करना पड़ेगा, अगर आप पोस्ट फ्री एड भी क्लिक करेंगे, तो भी पहले ही आपसे लॉग इन्फोमेशन मांगेगा, तो आप यह आपसे पूछ तो मैंने आपको हाउस क्लीनिक के बारे में बताया था, तो अपने उस ही को ही इब अपर बेंचमार्क मारके और हम इस तरह का ऑफ पेज कर लेते हैं, तो सर्विसस है, तो सर्विसस में आप चले जाहिए होम क्लीनिंग पर, हम बात कर रहे हैं, फौल हों टीp क्लीनिंग, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं यह गरने के बाद में अब हमें कंपनी की इंफोमेशन देनी है तो कंपनी नेम तो जैसे मैं एक्जाम्पल लिलती हूं डेली क्लीनर्स चीक है उसके अलावा ओनर का नेम यहां पर आ जाएगा तो हम एक बार इसके बाद में आपका मुबाइल नमबर आ जाएगा है गाम फॉल का इपनी इस ID की हमें जहुरत पड़ेगी ऐसी email ID आपको लेने हैं जिसका password भी आपके पास हो तो जिससे आप सारी चीज है उनकी knowledge के according कर पाएं उसके साथ ही category आजाएगी अब category में हमें क्या चाहिए देखेंगे हम service हमें देखनी है तो मैं यहां पर जैसे cleaning मैं type कर लेती हूं एक बार तो करेंगे click click करने के बाद में अब आपको यह OTP जो है यह verify करना पड़ेगा अब यह contact details verify होने के बाद में हम हमारी business details डालेंगे business details में आपको जैसे मान लीजी है service related है और मेरा business भी service related है तो मैं यहां पर अपनी service related जो actual जो details है वो में यहां पर पिल करूँगी लेकिन मान अगर इसी जगह हमारा कोई product होता कोई ऐसा specific for example अगर आपका तो उस product की आप details यहां पर डालेंगे जिसमें आपके product description आपके product की specifications और साथ ही हमारे keywords उसमें होंगे with the location चीक है so यहां पर हम जैसे working hours बगरा में सारी चीज ने डाल देती हो और पिर हम देख लेते हैं किस तरह हमने इसको किया है अब इसके बाद में हमने यहां पर हमारे working hours भर दिये है working days फिल कर दिये है business since हो गया number of employees है website जो है वो मैंने यहां पर डाल दी है dummy मैंने website यहां पर डाल दी है उसके लावा description 2000 words में आप लिख सकता है मैंने इसको एक बाल लिख दिया है जब एक बार post यहा यहां पर मैंने logo upload कर दिया है logo के बाद में आप हम next click करेंगे next के बारे में service details आपको डाली है तो यह एक बार आप अपने according fill कर सकते है rate card का यहां पर option है business images है आपकी वो आप यहां पर डाल सकते हैं okay तो यह आप यहां पर देखेंगे कि quicker पर बहुत ही easily हमारे यह जो business है यह यहां पर save कर सकते हैं आपस यहां पर आपको कुछ चीज हों का ध्यान रखना है कि जो भी आपकी brand हो जो भी आपकी service है जो भी आपका product है उसी से relevant ही आपको यहां पर content provide करना है तो आप जैसे यहां पर हमने यह list post किया है वैसे ही हम और भी कई सारी websites हैं जैसे मैं आपको अ सब्सक्राइब करना है कि आखर स्पैम तो नहीं है वो उस website पर और अच्छल में उस website का अपने नाम सुना हो कि देखिए वो दिन गए जब जो भी हमें list मिलती थी जो भी हमारे पास websites होती थी जहां पर हम पर पोस्ट करते थी अभी आपको वैसा बिलकुल भी नहीं करना है आपको सिर्फ उनी websites पर जिनका आपको लगता है कि यहां पर ट्राफिक आता जिसे OLX हो गया, Quicker हो गया, Sulekha हो गया तो कुछ ऐसी जो sites होती हो उनी पर ही अपना business list करना चाहिए उसके अलावा जो मैं आपको अभी पताया that web hospitality यह जो website है इस पर Indian classified submission site for ad posting है इनको आप चेक इन पर भी अगर आप पोस्ट करते हैं अपनी advertisement को तो बस इतना sufficient रहेगा तो मैं आपको बहुत बहुत सपामिंग करने के लिए नहीं यहां पर recommend करूंगी बस एक चीज़ आद रखनी है कि जो भी आपने पोस्ट किया है अब जैसे मान लीजे यह वाला मेरा listing था तो मैं जो मैं जो मेरा platform था that is quicker वो मैं यहां पर डाल देती हूं यहां पर जो link था यानि जो landing page था वो हम यहां पर डाल देंगे तो कोई भी जब इस particular link को open करेगा तो उसे यही वाली listing मिलेगी जो कि मैंने अभी की है जिके आप भली आप login है नहीं है उसे फर्क नहीं बढ़ता है यह लिस्टिंग यहां पर open होगी तो जिसे पता रहे कर यहां हमने यह सारा काम किया है तो जो भी आप काम करें उसका एक proper documentation जरूर करें अब जैसे मानली जिए दिन में अगर मैंने दो भी लिस्टिंग किये तो दो का भी यहां पर होना चाहिए तो आज की इस वीडियो में कुछ भी type करते हैं तो आपको काफी सारे results दिखते हैं और आप देखते हैं कि mainly the results आपको images की form में भी दिखते हैं और even इतना जादा यह popular हुआ है कि images के लिए एक अलग ही section बन चुका है और जैसे कि आपको पता है कि किसी भी image पर आप click करेंगे तो वह आपको direct कर पाएगी उस particular website पर तो कहीं न गहीं हम कहेंगे कि images जो हैं वो एक important source of traffic होता है हमारे लिए तो इसी दिए हम भी चाहेंगे कि हमारी images भी rank करें और दूसरी important चीज कि image submit करते time हम वहाँ पर अपनी website का link put कर सकते हैं जो कि हमारी website की link building करेगा और after all हमारा goals यही है कि अच्छी websites पर कुछ high authority वाली websites पर हमारी websites के जादा से जादा link जाएं जहां से हमारे पास audience आ सके तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं image submission की सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या वो important websites हैं जहां पर आप image submit कर सकते हैं वैसे तो कई सारी मैं आपको नई websites इस video में बता दूँगी लेकिन जितने आपके social media platforms हैं जैसे मैं Facebook की अगर बात करूं LinkedIn की बात करूं Instagram या फिर कोई भी ऐसी site जहां पर आप image submit करते हैं informa post वो आपकी image submission की site की तरह use की जा सकती है otherwise जो सबसे ज़्यादा popular है और जो my personal favorite that is Pinterest वैसे Pinterest का complete course हम आपके लिए लेकर आ चोके हैं एक अलग से ज़्यादा बड जाएगा आप वहां से वो video देख सकते हैं but still इस video में आपको एक general जो understanding है Pinterest की वो भी देने वाली हो साधी हम कुछ और websites की भी बात करेंगे other than जिनको आप जानते हैं पहले से इसके अलावा भी जो websites जहां पर आप image submit करके अपनी website का backlink create कर सकते हैं वो भी हम बात करने वाले ह चलिए फिर browser पर चलते हैं जल्दी से तो यह है हमारा Pinterest का account simply आपको Pinterest पर login कर लेना है अब यहां पर Pinterest पर क्या है Pinterest is all about images जब भी images की बात होती है Pinterest की बात हो ना ऐसा हो ही नहीं सकता और अगर मैं बात करूं US की UK की तो यह बहुत ही जादा popular platform है और इंडिया में भी बहुत ही से ग्रो कर रहा है और इवन मैं आपको चीज दिखाना चाहूंगी की Google पर जैसे मैं for example कोई भी एक keyword type करती हूं जैसे for example में dresses type किया और आप यहां से images पर जाते हैं तो यह तो हमारी e-commerce website से हमारे पास आगे results लेकिन अगर आप images देखेंगे तो आप देखेंगे कि हर आपको जो Google का जो search engine result page है जहां पर images बाला section है वहां पर आपको Pinterest से results जरूर मिलते हैं और Pinterest पर upload की गई videos अगर उसकी reach अच्छी है तो वहां वह सर्प पर भी trend करते हैं rank करते हैं चीक है और जैसा कि आपको पता है जिसमें भी Pinterest का complete course देखा है कि Pinterest की सबसे अची चीज कि यहां पर आ अलग अलग आप link attach कर सकते हैं right so यह देखिए बहुत ही अब जैसे यह मैंने page खोला तो यहां से मैं direct इस particular link पर इस website पर चली जाओंगी और Pinterest में आपको बताना चाहूंगी कि personally हमारे कई ऐसी website से कई सारे ऐसे project से जिन पर अभी काम नहीं हो रहा है यानि वो जो project है उस पर एक बार SEO हो गया अभी जो client है वो उस पर उनका budget नहीं है वो उस पर spend नहीं कर रहा है आज के ताइम में सबसे जादा जो उनको traffic आ रहा है वो images से आ रहा है क्योंकि already उनकी इतनी सारी images हमने post कर चुके हैं और Pinterest एक major platform है जहां से उनके पास free यानि organic traffic आ रहा है तो Pinterest बहुत ही एक image जो है यहां पर डालती है उसके अलावा अब हम title add करेंगे Pinterest के लिए जो title limit है वो 100 है लेकिन यह recommend करते हैं 40 characters जैसे मैंने बताया कि complete Pinterest का अलग से ही course में ला चुके हूं जहां पर keyword research से लेकर क्या हमें keywords पूट करने है कैसे पूट करने है title कैसे लिखना है कैसे अपने Pinterest account क Google के SERP पर भी अच्छी ranking पर दिखे तो यहां पर हम title लिख लेंगे जैसे मैंने यहां पर जैसे title लिख लिया जैसे digital marketing dimensions ठीक है उसके अलावा यहां पर आपको अपना description लिखना है अपने जो post है इसको यहां पर define करना है वैसे total 500 characters में लिख सकता है लेकिन Pinterest suggest करता है कि आप 100 characters में लिखी क्योंकि ultimately जब यह image दिखेगी चाहे SERP की बात करूं या फिर Pinterest जो एक हुद में ही image search engine है तो जो वहां पर picture देखेगी तो जो आपके 100 characters है वही description show होंगे जब उस पर person click करेगा तब उसको पूरा description show होगा नहीं तो initially जो उसकी timeline पर 100 characters ही show होंगे तो यहां पर मैंने एक चोड़ा सा description लिख दिया है अब है यह all text देखे किसी भी website पर जब भी आपको image publish कर रहे हैं वैसे instagram पर भी अभी option आ गया है और जिसका use आपको 100% करना चाहिए that is all text ठीक है SEO के हम बात कर चुके है all text हमें या फिर all text बोलू में इसको या all attribute बोलू सब हमें पता क्या होता है तो इस image को describe करता हुआ एक जो particular word है या फिर एक sentence है जो इस image को describe कर रहा है वो आपको यहां पर पूट करना है देखिए search engines के लिए भी यह चीज़ important है तो मैं एक बार अभी तो यहां पर सिर्फ यही लिख रही हूँ जो इसका title है आप अपने according यहां पर अच्छे से keywords आप यहां पर put कर सकते हैं अब उसके अलावा destination link यह जो सबसे best part है हमारी जैसे माल लीजे अगर मुझे WS cube tick अब देखिए इसमें आपको try करना है relevancy try तो क्या करना है मैं 100% आप यहां पर आपको relevancy ज़रूरी है जहां भी आप link post कर रहे हो ना उसका link उस particular source से और जहां आप आपकी audience को भीज रहे हो उन दोनों में कोई relevancy होनी चाहिए आप जैसे मान लीजे digital marketing dimension से related मैंने एक post बनाया है तो मैं अब अपनी audience को कहां भीजूंगी अपनी audience को मैं किसी digital marketing के यही page पर भेजूंगी चीक है इसलिए मैं digital marketing का कोई page open कर लेती हूं जैसे digital marketing training वाला page है और इसको मैं कर लेती हूं copy और यहां पर मैं इसका link जो है paste कर दूँगी simply चीक है अब publish immediately भी कर सकते हो या फिर publish later date भी कर सकते हो वैसे Pinterest में bulk post का भी option होता है जिसके लिए मैंने आपक एक board create कर देती हूं board मतलब एक group जिसमें आप इस picture को save करना चाहते हो चीक है तो जैसे मैंने यह कर दिया that is digital marketing का मैंने एक board बना दिया create को option कर देंगे option create करने के बाद में अब इस board में यह मेरी picture save हो जाएगी तो मैं यहां पर click कर देती हूं publish ठीक है अब यहां पर जैसे मैं पर पास होना चाहिए तो इसी लिए हम क्या करेंगी यह जितने भी जो हम post कर रहे हैं चाहे मैं images की बात करूं चाहे मैं social book marking की बात करूं यह मैं classifieds की बात करूं जो भी हम कर रहे हैं उसका proof हमें देना पड़ेगा तो इसके लिए क्या करना है हमें simply जैसे हमारा post हो चुका ह आपको इस post पर जाना है जहां भी हमने पोस्ट किया आपकी profile में आपको मिल जाएगा तो अब यह देखिए यह हमारा यह board इस board में हमारी यह image है चीक है यह image है अब आपको simply क्या करना है यह जो आपकी image है चीक है इसका जो link है वो copy कर लेना है चीक है link कैसे copy करेंगे कि simply यह जहां से और copy the link copy कर लिया link अब आप इसको अपनी sheet में जो है post कर देंगे तो अब आप यहां पर देखिए कि जो मैंने यहां पर image पोस्ट किया है उसको मैं यह जो मेरी image submission वाली जो मैंने off-page की जो report बरानी मैंने आपको पतायी तो image submission वाली जो मेरी slide है जो sheet है उसमें मैं अ जैसे सबसे पहले platform मैंने कौन से यूज किया है मैंने platform यूज किया है Pinterest का ठीके link इसमें digital marketing वाला है तो एक बार मैं जो link मैंने landing page मतलब अगर आप इस link पर click करो क्योंकि देखिए आपका client है अब देखिए client को हम बोलेंगे कि हमने तो आपके 100 backlinks बना है हमने इतना काम किया उसका proof कैसे देंगे तो client आपका क्या कर सकता है इस link को ही direct क्या कर सकता है वो देख सकता है कि आखिर इन्होंने क्या paste किया है त तो इस तरह से भी आपको यह तरह से उसमर्लिश अपने काम का proof देना पड़ेगा तो email link यहां पर post कर देती हूं तो यह हमें इस तरह से अपना जो भी आपने काम किया है वो एक एक करके हम यहां पर जो जो हम backlink बनाते जाएंगे पोस्ट करते जाएंगे उसका link हम यहां प को बताना चाहूंगी उसका नाम है flickr काफी important काफी अच्छा इसका DA है आप चेक भी कर सकते इसको तो इसको बस simply अपन को करना है open उसके बाद में हम करेंगे sign up यानी login login करने के बाद में आप अपने detail यहां पर फिल कर दीजे एक चीज दिहान रखिएगा जैसे मैं आपको बताया है कि जिस भी company या फिस भी website या फिस भी बिजनस के लिए आप ऐसी हो कर रहे है उसका नाम ही आप यहां पर जो है feed करेंगे चीज और बाकी जैसे मैंने आपको बताया था कि आपकी company से जो भी आपका business है उससे आप एक phone number एक email id लिख लीजेगा जो की आपको उसमें आड़ करनी है एक xyz data यहां पर आप हम डाल देते हैं एक बार ओके तो यह देखिए यहां पर हमने यह login कर दिया है और फिर हम एक बार इसको verify कर देंगे अब हम हमारी जो details थी उसके साथ में हम login कर देंगे तो यह देखिए यहां पर हम जो है flickr पर login हो चुके हैं simply जैसे हम किसी भी social media पर अपना account बनाते हैं वैसे हम यहां पर account बना लेना है इसके बाद में अब हम हमारी जो posting है वह हम यहां पर शुरू करेंगे यह देखिए आपको यहां पर upload का option मिल रहा है upload option पर हम जाएंगे और जो भी photo आप upload करना चाहते हैं उसको एक बार यहां पर हम open कर ल अपने जादे जादा keywords जाद जादा अपनी business का नाम वह यहां पर put करना है अब इसके साथ में हम कुछ यहां पर tags डाल देंगे चीके जैसे हम डाल देते हैं digital marketing और कुछ हम tag यहां पर डाल देते हैं like SEO, SMO और एक मैं जो हमारी company का नाम है वो भी यहां पर एक बार tag डाल दे create करना है यहां से हमारी audience को direct करना है हमारी website की तरफ तो वो तो हम भूली रहें ठीके तो इसी के लिए हम जो अपने description है उसके बीच में या फिर अपने description के just नीचे हम अपनी website का link यहां पर provide कर वाएंगे जैसे for more information चीके मैं यहां पर type कर रही हूं for more information visit और यहां पर जो हमा का link यहां पर attach कर दिया है चीक है आप चाहें तो इसको सबसे last में भी रख सकते हैं that is completely up to you तो यह देखिए यहां पर जो चीज आपको ध्यान रखनी है कि यहां पर जो भी आपकी image हो उससे आपका जो description है वो match करें उस description से related जो page है जैसे यहां पर हमने direct जो हमारी website उसका link कर दिया है home page का link दिया है आप चाहें तो यहां पर अपने page का भी link दे सकते हैं जैसे में digital marketing वाला page उसको यहां पर link कर सकते हैं okay तो उसी के साथ ही अब हमें इसको add करना है add to album में यह जो add to album का option है तो यहां पर आपको album का जो title है वो जैसे हम रखेंगे digital marketing okay तो यह मैंने ए upload हम कर देंगे अब यह देखिए यह मेरी image है जो कि इस तरह से लोगों को देखेगी इसका description हम देख लेते हैं यह देखिए यह description जो मैंने लिखा है वो यहां पर आ गया उसी के साथ ही for more information यानि अभी यह website का link है वो भी यहां पर आ चुका है तो आप इसको edit भी कर सकते हैं हमारी जो excel sheet थी जहां पर हम अपना सारा data feed गर रहे थे कि हमने कितना काम किया तो flickr platform है उसके लावा link अगर मैं बात करूं तो अगर मैं landing page का जो link है वो यहां पर paste कर दूंगी कौन सा page मैंने add गया है वो जैसे मैं wskubetic वाला है तो इसी को ही copy करके और यहां पर हम paste कर अब जैसे की pinterest हो गया flickr हो गया इसे बहुत सारी image submission sites है जी के आपको simply google पर आप टाइप करेंगे image submission site तो आपको काफी सारे ब्लॉक्स मिल जाएंगे जहां पर आपको complete list मिल जाएगी जैसे अगर मैं rank frog की बात करती हूं तो काफी बड़ी list आपको मिल रही है विद डिये आ पर आप create कर सकते हैं content लेकिन अगें आपको उस website का एक लंब सम आप traffic देख लीजेगी कितनी popular website है और spamming score कितना यह जरूर चेक कर लीजएगा उसके लिए मैं आपको मोजबार का जो extension है वो मैं आपको बता चुकी हूं So I hope कि जो image submission है जिसके through हम अच्छे link बिल्ड कर सकते हैं अपनी website के वो आपको समझ मा आ गया होगा अब next videos में हम और भी अलग strategies की बात करेंगे जहां पर हम अपनी website के बहुत ही quality backlinks बनाएंगे तो इस तरह से बस काम करते रहो और बस वही है कि spamming नहीं करनी है ऐसा नहीं कि दिन के आपको 1000 backlinks create करने हैं ऐसा नहीं target करना है हर जो भी आप image यहां पर publish कर रहे हो वो आपकी genuine होनी चाहिए quality image होनी चाहिए उसी के साथ ही जो आप description add कर रहे हो वो relevant होना चाहिए और साथ में जो भी page का link वहाँ पर attach कर रहे हो अपनी website के जिस भी page को वहाँ पर link कर रहे हो आप वो भी make sure करें कि वो हमारी description से उस image से related हो ऐसा ना हो कि यहां पर हम post तो कर रहे हैं android development के बारे में और वहाँ पर हम digital marketing का जो page है या website है उसको link कर रहे हैं तो वो spamming हो जाएगी तो आपको नहीं करनी है तो आज की इस वीडियो में off page SEO की link building strategy हम discuss कर रहे हैं और जिसका नाम है pdf और ppt submission वैसे pdf submission हम अलग से करेंगे ppt submission हम अलग से करेंगे बट मैंने एक ही वीडियो में इन दोनों को cover करने क्योशिश की है वैसे तो देखिए काफी सारी sites हैं जहां पर आपको pdf submission करने के लिए मिल जाएगा आपको ppt submission के लिए मिल जाएगा लेकिन मैं आपको यह suggest करूंगी कि कुछ ऐसी sites हैं जो की बहुत ही अच्छा जिनका DA है बहुत ही popular sites हैं काफी अच्छा जिन पर traffic है जैसे हैं अगर मैं slide share के बात करती हूं तो वहाँ पर आपको बहुत सारी ppt's मिल जाएगे और monthly millions का traffic है slide share पे तो instead कि हम 100 sites पर अपनी जाकर ppt या pdf submit कर रहे हैं हर कि किसी के लिए अलग मेहनत कर रहे हैं उसके लिए मैं आपको suggest क करूंगी कि यह जो कुछ high authority वाली जो websites हैं इनी पर ही आप अपनी ppt's को submit कीजिए देखिए over stuffing किसी भी चीज की नहीं करनी है यह मैं आपको बता चुकी हूं और कुछ सारी ऐसी sites होंगी जहां पर आपको description में या फिर कहीं all link आप attach नहीं कर सकते कहीं anchor text नहीं दे सकते लेकि हम pdf submission की बात करेंगे हम यह भी देखेंगे कि कैसे अपने links जो हैं आप attach कर सकते हैं अपनी website में चीक है चलिए शुरू करते हैं अब देखिए जैसे यह एक ppt है जो की मैं submit करना चाहूंगी एक random ppt है मैंने just to show you मैं आपके लिए आप ले ली है आप इस ppt में देखिए content है इस ppt में हम basically बात कर रहे है social media optimization की बारे में सबसे पहले तो जो pro tip में आपको दूँगी कि इसकी जो friend slide है उसको आप अपनी company name से अपने business name से ही present कीजिए ठीक है बाले आपकी ppt में content आपने बहुत अच्छा लिखा है लेकिन जो first slide है या फिर मैं कहूं इन pages पर भी जो logo है वो जरूर होना चाहिए तो हम वही apply करेंगे चलिए जैसे कि यह देखिए मैंने first slide पर डव्लो स्क्यूप टेक का logo लगा दिया है और एक काम करते हैं हम जो यह जितने भी हमारी slides है इन सभी में ही मैं side में logo यहाँ पर लगा देती हूं चीक है यह यहाँ पर हम लगा देते ह यहाँ पर लगा सकते हैं अपनी जो backslide है वहाँ पर आप कुछ print अपने लगा सकते हैं तो यह मैंने यहाँ पर logo लगा दिया है ओके चीक है तो यह हमारे यहाँ पर हो कहा है अब यहाँ पर कुछ मैं आपको चीज़ें बताना चाहूंगी कि जैसे यह social media optimization है इस social media optimization पर मैं यहाँ पर एक hyperlink create कर रही हूं यह सिर्फ मैं इसी case में कर रही हूं कि अगर मान लीजे मेरी किसी slide को जो मैं upload कर रही हूं जो PBT में upload कर रही हूं उसको कोई अगर download करता है तो उसके पास यह data रहेगा वहाँ पर यह hyperlink से chances हैं कि मेरी website तक कोचना कुछ traffic जरूर आए तो मैं hyper link यहाँ पर लगा रही हूं hyperlink basically में क्या लगाऊंगी सबसे पहले तो text to display तो text to display तो यह है और address में यहाँ पर add कर दूंगी like wsqtech.com का okay यह मैंने okay यहाँ पर कर दिया okay तो यहाँ पर यह hypertext लग गया है यहाँ पर तो यह देखिए कोई भी इस person पर click करेगा तो देखिए उसे यह मेरी website यहाँ पर open हो जाएगी okay so i hope यह idea clear हो गया होगा कि हम इसी लिए link यहाँ पर लगा रहे हैं लेकिन अभी यहाँ पर ध्यान दीजेगा कि जैसे मैंने अभी अपनी main website का link लगाया है लेकिन यह चीज़ गलत है इसमें मैं क्या करूंगी इसमें मैं जो SEO वाला जो मेरी website की सर्विस है उसको मैं यहाँ पर लगाऊंगी SEO SM वाली तो मैं वापिस से इसको change कर देती हूँ I hope आपको idea clear हो गया होगा यहाँ पर जाकर ही हम edit link करेंगे इसके लिए थोड़ा बहुत आपको जो है MSPPT आना चाहिए तो यह मैंने यहाँ पर लगा दिया अब इसको check भी कर सकते हैं control करके कोई भी इसको click करेगा तो यह पहुंच जाएगा इस वाले page पर जो मैंने वहाँ पर link किया है यह यहाँ पर कर दिया है अब इस file को मैं कर देती हूँ save यह file हो गई है अब चलते हैं और इस PPT को कहीं share करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले जो मैं use कर रही हूँ site उसका नाम है slide share मैंने simply type किया slideshare.net यहाँ पर आपको कर लेना है login यहाँ आप करेंगे तो मैं एक बार email से कर रही हूँ तो देखिए यहाँ पर हम login हो चुके हैं अब login होने के बाद में आपको यहाँ पर यह जो upload वाला option है इसको करना है click यहाँ पर आप अपनी profile को भी optimize कर सकते हैं that's completely option तो अब हम documents पर जाएंगे अब document हमने कहां save किया था यह यह वाली PPT थी तो इसको हम एक बार open कर लेंगे यह CAPTCHA को verify कर देते हैं ठीक है यह 0.27 MB कि है automatically यह जो है यह compress यहाँ पर हो चुकी है अब इसका जो title है वो हम topic से related ही रखेंगे देखिए यहाँ पर भी जादा हमें keyword stuffing नहीं करनी है तो social media optimization क्योंकि मैं क्या चाहती हूँ ultimately मेरा goal क्या है कि कोई भी person social media optimization search करे उसके यह PPT उसके नजर में आए और वहां से वो direct हो सकता है मेरी website के उस page पर जहाँ पर social media optimization से related ही information है चीक है तो social media optimization ही मैंने यहाँ पर type किया है चीक है अब यह social media optimization यहाँ पर आपको 60-70 characters का आप जो title है वो लिख सकते हैं I would like to keep it like short and crisp मैरे इसको रखना चाहती हूँ लेकिन आप अपने recordings को social media optimization जैसे अगर मैं इसको लिख देती हूँ complete introduction तो इस तरह से आप अपना title डाल सकते हैं description 3000 words की यहाँ पर limit है आप अपने recording इसको जो description है वो काफी अच्छा लिख सकते हैं चीक है तो चलिए पहले description जो है वो लिख लेते हैं तो मैंने यह description एक बार लिख दिया है इस description में भी मैं अपना link एक बार attach कर रही हूँ that for more information wizard यहाँ पर यह जो मेरे web page का link है जहाँ पर SMO से related information pasted है इसको इसका जो link है वो यहाँ पर मैं attach कर रही हूँ इसके अलावा हमारी जो कुछ यहाँ पर देखेंगे categories हैं तो किस category में हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं media, social media marketing हो गया, social media strategy कुछ इस तरह से 4-5 आप tags यहाँ पर लगा दीजिए ठीक है तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो discoverability जो score है वो थोड़ा से increase हो रहा है इसको और आप यहाँ पर tags लगा के like 20-30 tags यहाँ पर लगा सकते हो ठीक है ठीक है यह हमने कर दिया और privacy जो है इस और embedded यहाँ पर इसको अगर आपका embed करना चाहता अपनी website में तो यह URL है नहीं तो इसका URL है वो यह रहा आप इसको copy करके अपनी जो हमने sheet बनाई थी अब जिसे image submission की तो image submission के बाद में जैसे मैं PPT submission की एक और अलग से slide बना लूँगी और यहाँ पर भी हमें यही डालना है सबसे पहले तो हम डालेंगे हमारा platform चीके जी उसके बाद में वो link जिसका backlink हम बना रहे हैं उसके साथ में आप यहाँ पर अपने keywords जाल सकते हैं या फिर आप डालेंगे यहाँ पर landed page मतलब जब भी अगर किसी को वो PPT देखनी है जो मैं submit की है मैंने वो जो मैंने काम किया है उसको किसी को देखना है तो यह वाला link आप follow कर सकते हैं चीके जी उसके लवा platform किया था platform था slide share date आप डाल सकते हैं चीके और अपने according link मैंने आप कौन सा attach किया था इसको एक बार open कर लेते हैं PPT को तो PPT यह कुछ इस तरह से देखेगी यहाँ पर जो मेरे description है यहाँ पर आया है कि आप अपनी जो PPT है उसके अंदर link आप add कर सकते हैं चिसे कोई भी download करें तो वहाँ पर उसे वो link मिल चाहे या फिर हम basically हम main motive हमारा क्या है कि लोगों को हमारे business के बारे में aware कराना चीके तो जब भी कोई आपकी PPT देखेगा उस पर हमने WSQ Tech का logo लगा दिया है अ जैसे आपको कई सारी sites मिल जाएंगी जैसे कि अगर हम type करते हैं तो मैं type किया PPT submission side list तो देखिए आप यहां पर देख सकते हैं जैसे कई सारे यहां पर आपको blogs मिल जाएंगे इन में से आप देख सकते हैं first पर देखिएगा slide share ही होगा तो देखिए slide share है issue है media fire है script है यह का कम नहीं है उसकी awareness विलात रही है तो यह दो हुई PPT की बात अब चलिए PDF की बात कर लेते हैं यह video के बीच में डालना है अब जैसे मैंने MS word open किया हुआ है इसमें यह PDF है इस यह information है search engine optimization की बारे में क्या होता है और basically क्या के types होता है यह हमने यहां पर इस PDF में mention कर रखा है अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजेगा कि यहां पर भी हम same चीज करेंगे हमारे links attach करेंगे जैसे कि मैं आपको example बता जो भी आपकी website थी उसका कोई भी page यो कि इस particular document से match आ रहा हो वो आपको यहां पर करना है paste और यह देखे आपका link यहां पर attach हो जाएगा उसके अरावा आप एक से जादा भी links यहां पर attach कर सकते हैं ठीक है अब इसको हम save करेंगे save जब भी हम इसको करेंगे तो save में जैसे क तो देखिए PDF में जो मेरा document है यहां पर आ चुका है इसको में बंद कर देती हूं save हो चुका है यह मेरे पास में अब करना क्या है अब मुझे जाना है आप slide share भी use करते हैं आप slide share भी use कर सकते हैं या फिर कोई और site जो है जो मैं आपको अभी recommend कर दूंगी कि इन पर आप PDF जाकर अपना submit कर सकते हैं चीक है जी तो इसके लिए simply हम type करेंगे PDF submission website list ठीक है काफी सारे आपको मिल जाएंगी इसमें obviously सबसे पहले slide share ही होगी slide share वैसे सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ PPTs के लिए आया था लेकिन अभी यहां पर जो PDF है वो भी आप share कर सकते हैं तो देखिए slide share है issue.com है जैसे यह site है that is issue.com तो इसको हम एक बार open कर लेते हैं और इस पर login करके यह PDF submit करते हैं देखिए अभी मैं इसमें अपनी mail ID यूज़ कर रहे हूं तो आपको ऐसा नहीं करना है आपको इसके आप जो भी यहां पर uploading कर रहे हो जो भी आप कोई भी चीज़ कर रहे हो या पर मैं कोई भी link building कर रहे हो तो ऐसे में एक जो email ID है जो कि हमने client से लिए है या हमारे business किये उसी को ही आपको use करना है एक ही number use करना है और एक ही password submit रखना है जिससे कि हम इतने सारे platforms पर जब जाएंगे account बनाएंगे तो ऐसे में confusion ना हो तो यह मैं पहले भी हमेशा tip आप जो यह issue वाली site है इस पर आप PPT भी upload कर सकते हैं तो आप देखिए यह हमारा PDF यहाँ पर process हो रहा है और साथ में हम जो हमारे description है वो add कर लेते हैं तो यह description हमने add कर लिया है और यहाँ पर भी हम हमारा link जो है attach करेंगे that is वैसे तो हमने हमारा यह जो link है इसको हमने अपने PDF म रही हूँ यह जो page है यह मैं यहाँ पर paste कर दूँगी यह करने के बाद मैं availability इसकी public होनी चाहिए उसके अलावा downloads इसको मैं yes कर देंगे लेकिन इसके लिए आपको इसको upgrade करना पड़ेगा तो इसका free trial है वो आप use करके इसको downloads को up कर सकते हो कि कोई भी इसको download कर पाए तो य तो आप सबसे important सबसे पहले हम इसका title लिख लेंगे चीक है title के लिए मैं तो यह मैंने title जो कि generally हम हमारे जितने भी जो हमने tools यूज किये हैं तो अभी तक जो भी हमने upload किया जहां पर हमने title डाला है वहां पर हमने 60-70 characters से जादर title नहीं लिखना है तो इस तरह से मैंने लाइव एक बार देख लेते हैं कि लाइव यह किस तरह से दिखेगा इस तरह से यह PDF यहां पर upload हो गया है कोई भी इसको download कर सकता है कोई भी इसको share कर सकता है और यहां पर जैसे मैं आपको पता है brand building होगी एक चीज आप फोड़ा ध्यान रखेगा जो आप PDF अपलोड कर र काफी जादा उनके links attached होते हैं तो वैसे ही आपको करना है अपने products भी आप यहां पर add कर सकते हो अपनी services भी add कर सकते हो ठीके जी अब यह जो link हमने आप attach किया था वो हम Excel पर लेके चल सकते हैं आप PDF, PPT की एकी sheet बना सकते हो या फिर अलग लग भी बना सकते हो that completely optional ठीके जी यहां पर भी हम same ही चीज यहां पर put करेंगे सबसे पहले तो platform ठीक है platform हम डाल देंगे उसके बाद में जो हमारा link होगा यानि जो link हमने attach किया है वो यहां पर आ जाएगा और उसी के साथ में जो हमारा landing page है यानि अभी जो मैंने link copy किया है जब final कोई भी person इस post को देखना च इस तरह से हमें यह काम करना है जिससे जो भी हम काम कर रहे हैं उसका प्रूफ भी हमारे पास हो तो इस वीडियो में हमने बात की pdf and ppd submission कि कैसे आप इनको submit करके अपनी brand बिल कर सकते हो तो आज की इस वीडियो में हम off page SEO की link building strategy में आ चुके हैं social bookmarking की तरफ तो social bookmarking क्या होता है और क्या आज के टाइम में आपको सच में social bookmarking की जरुरत है वैसे तो यह link building technique है लेकिन कितना इसको use करना है क्या क्या चीज़ है social bookmarking करते टाइम ध्यान रखने हैं जिससे हमारी website spam में ना चली जाए तो यह सारी बाते हम करने वाले हैं आज की इस एक वीडियो में तो important video है social bookmarking से related सारे doubts आपके इस वीडियो में clear हो जाएंगे तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं social bookmarking अगर मैं सबसे पहले इसकी meaning की ही बात करती हूं सबसे पहले bookmarking की बात कर और मुझे उस पर कुछ ऐसा content मिला जो बाद में मेरे किसी काम आ सकता है तो मैं उसको bookmark कर लेती हूं कहीं मैं उसको save कर लेती हूं जिससे में बाकी उस पर visit कर पाऊं वैसी ही अगर मैं social bookmarking की बात करूं तो कई सारी ऐसी social sites हैं जो आपको allow करती हैं कि जिससे आप अपने जो links हैं अपने जो web pages हैं या अपनी website है या अपने कोई article है blogs है उनके links को आप share कर सकते हो उन website को और जो जादा लोगों के पास पहुचेंगी और प्लस लोग उनको वहां पर save कर सकते हैं वापस उन पर visit कर सकते हैं चीक है तो यह होता है social bookmarking तो यह बहुत ही important technique मानी जाती थी का मतलब अभी भी है यह लेकिन अब इसके importance धीरे धीरे कम हो रही है reason being कि लोग इसको excessively use करने लगे काफी जादा links बनाने लगे जिसकी वज़े से over spamming of backlinks होने लगा और इस वज़े से यह जो technique है यह मैं यह तो नहीं कहती कि आपको बहुत जादा इस पर focus करना चाहिए but यह आपके लिए effective हो सकती है तो जो भी आप अभी तक हमने strategies की है off page में सभी आपको use करनी है लेकिन कुछ ऐसी है जो मैं आपको पहले ही बता रही हूं कि वो आपको कम quantity में use करनी है social bookmarking में आप अपने जो भी web pages है जो भी आपकी website है उसके links share करेंगे तो एक limit में आपको share करने है प्लस quality जो websites है वो आपको ही चूज करनी है जैसे reddit हो गया Pinterest हो गया Tumblr हो गया उसके लावा Scoopit हो गया तो यसे कई जो ऐसी websites हैं जो कि काफी जादा popular है काफी जिनके active monthly users है वैसी ही websites आपको चूज करनी है वैसे आपको thousands of websites मिल जाएंगी social bookmarking sites के नाम से लेकिन हर एक पर हमें link building नहीं करनी है इसलिए मैं आपको पहले ही बताया कि बहुत important ये पहले थी पहले मैं आपको suggest करती तो एक दिन में काफी backlinks आप create कर सकते थे और काफी easy भी होता है कि इसमें आपको content जादा शेयर करना होता नहीं है आपको simply अपना link share करना पड़ता है with a little content लेकिन अब ही social bookmarking में आपको बहुत जादा recommending करूंगी बट कुछ अच्छी websites पर ही हम social bookmarking करेंगे तो चलिए पर एक वाद देख लेते हैं कि कौन-कौन सी websites ने जिनका हम यूज कर सकते हैं और कुछ का में tutorial भी आपको इस वीडियो में आज दे दूंगी बाकि आप अपने recording हर website क दीए पीए चेक करके आप उस पर लिंक बिल्ड कर सकते हैं तो देखे social bookmarking के लिए सबसे पहले जो मैं आपको number one पर recommend करूंगी that is Pinterest, Pinterest का complete course हम आपके लिए लेकर आचोके हैं और जो image submission वाली वीडियो थी उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया थे कि कैसे आप image share करके वह अच्छी साइट है काफी जादा इंडिया में यह popular है as well as पूरी दुनिया में तो काफी जादा ग्रो कर रही है तो इसका complete course हम ला चोगे हैं तो description box से आपको playlist का link मिल जाएगा जहां पर Pinterest का complete course आपके लिए अवेलेबल है उसके अलावा जो second site है जो मैं आपको recommend करना चाहू करते हो even जो भी आप content share कर रहे हो कोई article share कर रहे हो तो उसमें आप interlinking भी कर सकते हो अब यहां पर आपको कुछ चीज इंध्यान रखनी है कि Reddit पर वैसे मैं अकाउंट बना लिया है just to save the time तो यह देखे यह एड वाला option है सबसे पहल तो profile अच्छे से आपको optimize कर दी नहीं है आपकी company जिस भी client का जिस भी website का आप SEO कर रहे हैं उसकी एक particular mail ID particular phone number आपके पास होना चाहिए उसी से ही आप account बनाए उसी से ही आप अपनी profile optimize करें तो यह add option में आप देखेंगे तो अब हम यहां पर कुछ पोस्ट कर सकते हैं images या फे video share कर सकते हैं कोई link हम यहां पर share कर सकत हो बट इसके लिए कुछ guidelines हैं आपको पहले अपना account verify कराना पड़ेगा चीक है so post वाला जो option है basically मैं post वाला एक बर select कर रही हूं तो सबसे पहले हमें title लिखना है अब जैसे मैंने example के तौर पर यह हमारा एक page है जहां पर we build responsive web designing services we provide तो इसका यह page है चीक है तो मैं यह ले र करना है तो what is responsive website मैंने यह लिखा है और उसके अलावा जो text है वह मैं आपर लिख रही हूं तो text में एक बार इसी में से copy कर रही हूं बट आप कुछ अच्छा जा text जो की value create करें अपने audience से वह आपको लिखना पड़ेगा ठीके जी अब यहां पर क्या है कि अगर मान लीजे तो यह देखिए यहां पर मैंने benefits भी डाल दिये हैं अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं कि कोई भी इनमें से word पर आप अपने यह जो link है website का जिसमें इस web page के रिए बना रही हूं अगर link तो मैं इसको एक बार copy कर रही हूं और यहां पर यह जो link है इस पर मैं यह link attach कर रही यह देखिए यह जो link है यह मैं देखिए यह मैं देरी हूं responsive website पर ठीक है तो यह देखिए यहां पर क्या हुआ यह जो link है यहां पर attach कर रहे हैं इसके अलावा आप यहां पर नीचे एक note भी डाल रहे हैं कि अब मैंने इस article के नीचे क्या डाल दिया for responsive web designing services you can visit to wskubetec और इ अब मैंने एक तरह से external link यहां पर दे दिया है और अब हम इसको कर देंगे post आप यह देखिए यह जो हमने post है यहां पर select कर लिया है community हमने आपर select कर देंगे आप अपने company का नाम भी डाल सकते हो यह करने के बाद में अब हम click करेंगे post पर ठीके जी यह हमारा जो post है यह create हो जाएगा और यह जो links हमने attach किये हैं यह clickable है completely तो यह एक तरह से bookmarking भी हो गई और एक तरह से आप कह सकते है link building भी हो गई जहां पर हमने article post किया और post हमने किया और उसमें हमारी website के यह web pages के link दिये आप यहां पर कुछ चीज है जो आपको social bookmarking करते time ध्यान रखनी है कि कु क्यों आपकी website पर आए क्यों आपका article पड़े क्यों इससे सेव करें क्योंकि उसे सच में इस text को पढ़कर कुछ ना कुछ value मिल रही है या तो कुछ knowledge मिल रही है या फिर कुछ उसे सीखने को मिल रहा है या फिर कुछ entertaining है तो value हमें create देनी है ऐसा नहीं कि बस randomly links जो है वो हम इसके लावर कई सारी sites में जैसे मैं आपको एक site बता देती हूं दा उसका नाम है scoop it पर भी आप काफी अच्छा content यहां पर create करके link building कर सकते हैं social bookmarking कर सकते हैं उसके लावर tumbler पर भी same ही चीज होगी तो यह जो कुछ अच्छी websites हैं यही आपको मैं recommend करूंगी यही आपको use करनी हैं बहुत सारी आपको हजारों websites में लेंगी लेंगे सब पर social bookmarking नहीं करनी है ultimately मतब एक goal ध्यान रखना है कि जब भी आप off page SEO करें तो आप कुछ value दें अपनी audience को बदले में आप चाहेंगे कि वह आपकी website पर आएं या फिर आपकी website पर link juice transfer हो बस यह चीज फोकस करक नहीं करना है यानि ऐसा नहीं कि दिन में आपको 1000 लेक बैक लिंक्स आप बना रहे हैं और सोच रहे हैं कि आपकी website की मढ़ जाएगी देखिए यह चीज अगर मैं आपको चार साल पहले बताती तो मैं बहुत इस चीज पर ही जोर देती कि आप जादे जादा link create करो लेकिन अब ही यह चीज नहीं है आपकी website spamming में जाती है और Google की algorithm बहुत जादा advanced हो जोगी है तो इसी लिए यह मैं आपको कुछ जो techniques बताई है कुछ जो मैंने आपको अच्छी websites बताई है यही आपको use करनी है कि इस वीडियो में off page SEO की हम एक और link building technique या फिर मैं कहूं कि एक और अपने business या website promotion की technique लेकर हम आ चुके हैं और उसका नाम है forum posting forum posting कही है या फिर community posting कही है या फिर forum discussion posting सभी एकी चीज़े होती है अब यह होता क्या है यह जो forum posting बहुत बार सुनते हैं इसका मत्तब क्या है देखिए school में या फिर आपके colleges में debate competitions होता था कोई आपको topic दिया जाता था और उस पर सबको अपने opinions रखने का chance दिया जाता था त तो यह भी कुछ उसी तरीके से है कि कई सारे ऐसे forums हैं कई सारे ऐसे platforms हैं जिस पर बहुत सारे लोग आकर अलग-अलग जगा से अलग-अलग location से आकर उस particular platform पर discuss करते हैं किसी particular point पर कि जैसे कोई भी किसी ने question पूछा वर्ल्ड वार 3 जैसे मान लीजे यह topic of discussion हो गया तो इस इसा business है जिसका हम promotion करना चाते हैं तो उसके लिए forum posting बहुत ही important role play करता है और SEO के लिए तो खास कर ही इसमें basically forum posting में हम करते क्या हैं अगर मैं SEO की perspective से specifically बात करूं तो ऐसे forums, ऐसे discussions जो की आपके business से related हैं उनमें आप participate कीजिए उस topic से related कुछ ना कुछ अपना point रखिए अपना कुछ content वहाँ पर share कीजिए और साथ-साथ में अपने business का भी promotion कीजिए यानि जो भी हम वहाँ पर article post करेंगे जो भी हम information वहाँ पर देंगे हमारे पास यह option होता है वहाँ पर हम अपनी website का link भी वहाँ पर दे सकते हैं that for more information read this blog which is on my website इस तरह से हम अपनी website का promotion कर सकते हैं तो यहाँ पर link building की quantity पर focus नहीं करना बलकि quality पर focus करना है तो कुछ अच्छे forums में participate करना चाहिए और सबसे important कि जिस भी forum में आप participate करो जो भी community में आप participate करो वो directly वो relevant होना चाहिए आपकी website से irrelevancy आपके भी बहुत ही negative role play कर सकती है भली आपने महनक भी बहुत अच्छी की बहुत सारे forums में post किया बहुत सारे discussion में participate किया काफी सारे content deliver किया लेकिन अगर उस discussion या उस platform की relevancy आपकी website से आपकी business से नहीं थी तो वो आपके किसी काम का नहीं रहेगा तो इसलिए relevancy बहुत ही जादा important है और most importantly quality तो audience को हमें quality देनी है actual में हम जिस forum में हम participate कर रहे हैं इसी तरह से participate करना है कि यहाँ पर हम link building करने के लिए नहीं यहाँ पर हम off page करने के लिए नहीं बलकि actual में इस discussion में participate करने के लिए और फिर meanwhile हम वहाँ पर अपने website का promotion करेंगे अपनी website के link building करेंगे चीके चीची चलिए तो कैसे करते हैं चल्दी से देख लेते हैं तो वैसे तो आपको कई सारी sites मिल जाएंगी जहां पर आप forum posting कर सकते हैं लेकिन आपके के लिए मैंने दो website यहां पर निकाली है जैसे let'sdiscuss.com यह मतब काफी popular है और यह जो website है जैनुनरी लोग यहां पर आकर discussion करते हैं not just for the SEO purpose मतब यहां पर normally discussion भी होता है और इसकी में बात करूं तो 66 अरांड इसका DA है तो हां मतब considerable है यह और उसके अलावा कोरा के बारे में आप सभी जानते हैं और जो Q&A वाला जो हमारी link building strategy है उसमें भी मैं कोरा की बात करूंगी और भी यहां पर suggestions post किये जा सकते हैं तो कोरा भी एक तरह से forum posting का हिस्सा है बट अभी के लिए मैं इसको नहीं ले रही हूँ अभी मैं जैसे let's discuss जो है यह वाला जो completely forum posting के लिए है उसको मैं use करने वाली हूँ तो इसके लिए सबसे पहले हम कर लेंगे register ठीक है register करने के लिए again जैसे मैं आपको बताया कि जो भी आपकी website है जो भी आपका business है उसका official mail ID या फिर एक mail ID या फिर एक number जो dedicatedly SEO के लिए हो उस particular website का वो आपको लेना है और अपनी company के नाम से ही अपने website के नाम से ही आपको अपना profile बनाना है चीक है वो भी आप कर सकते हैं नही तो आप अपने कोई ऐसी अखुद का नाम डाल सकते हैं और वहाँ पर reference में आप अपना नाम भी डाल सकते हैं जो कोई compulsion नहीं है तो उस particular account से link building करना हमें idea रहेगा कि यह हमें इतने post करने है चीक है email address डाल देते हैं तो एक और इनकी सबसेची बात की earn with us है अगर आप इसक को account बना के अपने answers publish करके अपने forum publish करके लोगों को refer भी कर सकते हैं अब यहां पर हम categories put कर रहे हैं चीक है अब जैसे कि अगर मैं science and technology category ले ले लेती हूं तो मैं इसको submit कर दूंगी तो मैंने जैसे science and technology select कर लिया है उसके अलावा current topics हम एक बास select कर लेते हैं education कर लेते हैं total 5 हम करना है तो let's others एक में category कर लेती हूं and health and beauty okay let's submit it तो 5 मैंने यहां पर select कर लिया है okay and अभी कर लेते हैं login तो यह हमने यहां पर sign in कर लिया है अब यहां पर हम questions कैसे यहां पर post करेंगे जैसे मैं आपको बता है relevancy important है तो let's say मैं example ले रही हूं जैसे अपने ही किसी page का आप सिर्फ ले रही हूं जैसे python training से related मैं यह page ले लेती हूं और python let's see मैं try करके देखती हूं कि python से related कोई तो देखी काफी सारे question यहां पर आगे हैं कि why python is important तो इस forum में मैं एक बार participate करके देखती हूं कि कितने देखी अभी तो one answer है यहां पर तो इसमें हम participate कर सकते हैं चीक है so simple तो मैं एक बार के लिए यहीं से ही content ले रही हूं तो आप देखी यहां पर जैसे python वाला जो पार है वहां पर जैसे इधर select कर रही हूं तो यह देखी यह python का मैंने छोटा सा जो article है वो यहां पर पेस कर दिया है जिसमें मतलब python की रिलिवेंसी लिखी हूई है क्यों python important यह यह मैंने लिखा हुआ है there are several reasons why you should consider python training तो अब आप इस article को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो मैंने यह पर python के बारे में लिखा है फिर उसके बार में है कि there are several reasons why you should consider python training अब यह जो python training है इस पर मैं लिंक यहां पर post करूंगी मेरे उस वाले page का जहां पर python training से related information है तो कैस इसको करना है यह जो यहां पर लिंक का उप्शन इसको करना है क्लिक और URL के जगा पर मैं यहां पर यह वाला लिंक जो है वो पेस कर दूंगी text to display training और title जो है जो कोई भी cursor लेका रहा है तो उसके पर मैं डाल देती हूं कि python यहां पर मैं थोड़ सा keywords के साथ यहां पर play करना यह जो लिंक और यहां पर अटाच हो चुका है और यहां पर आप चाहें तो एक से जादा भी लिंक अटाच कर सकते हैं दाई for more information visit www.wskubtech.com इस तरह से मैं यहां पर दाल सकते हूं लेकिन मैं सिर्फ इतना ही रखती हूं आप चाहें तो images दाल सकते हैं जैसे काम करते है python की यह वाली जो image है इसको मैं एक बार add कर देती हूँ यहाँ पर इमेज जो है यहाँ पर आ गई है इसको अपने recording मैं थोड़ा से इसको छोटा कर देती हूँ आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने यह जो post है यह create कर लिया है अब हम इसको कर देंगे publish अब यह जो हमारा answer है this is sent for the approval यह approve होगा तो यहाँ पर यह paste हो जाएगा ठीके जी अभी admin approval के लिए यह है लेकिए यहाँ पर आपको एक चीज आपको यहाँ पर याद रखेंगे कि जो भी answer आप यहाँ पर पूट करें जो भी article पूट करें वो आपका genuine होना चाहिए प्लेजर राइज नहीं होना चाहिए otherwise admin जो है वो approve नहीं करेंगे चीके तो यह एक forum का idea है यहाँ पर आप बहुत सारे questions जो है search करके यहाँ पर post कर सकते हैं अभी यहाँ पर एक चीज इंपॉर्टन है कि हमने यहाँ पर answers post कर दिये हैं तो हम उसका documentation कैसे करें तो उसके यह जो question का link है इसको आप यहाँ पर share कर देंगे अपनी sheet में put कर देंगे और जैसे मैं आपको बताया है कि जो भी आप account यहाँ पर create करेंगे वो अपने client की ID से ही या पर अपने business की ID से ही करेंगे तो कोई भी इस account पर login करके आप account password वहाँ mention कर सकते हैं जब भी forum submission के आप sheet ब payment process यहाँ पर हो जाता है और आपका answer approve हो जाता है चीक है यह एक technique थी उसके अलावा आपको कई सारी forum submission जो sites है वो यहाँ पर मिल जाएंगी लेकिन अगें जैसे मैं आपको बताया है देखिए यहाँ पर 500 प्लस forum submission sites हैं यहाँ पर 300 प्लस हैं लेकिन अगें हमें domain authority का याद र करेंगे और अपनी website की better link building कर पाएंगे इसी के साथ ही जो आपकी कुछ ऐसी sites होती हैं जैसे अगर मैं बात करो Microsoft की या Google की तो उनके भी कुछ forums होते हैं private जिन में आप participate करके अपने link building कर सकते हैं लेकिन वहाँ पर यह problem होती है कि जो links हैं वो कोई allowed नहीं करते हैं और mostly इसको link building करनी हैं जिससे quality पर focus होना की quantity पर guest posting यानि किसी के हाँ guest बनकर कुछ blog post करना या कुछ article post करना या फिर कोई content post करना तो guest posting की बहुत important part होता है off page SEO का सो किस तरह से आप guest posting करके अपनी website के SEO को और भी improve कर सकते हैं यह जानेंगे हम आज की इस एक वीडियो में तो चलिए फिर फिर वीडियो को शुलू करते हैं तो जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं guest posting या guest blogging आप इसे कह लीजे तो यह क्या होता है यह सारी चीज़े हम समझेंगे तो अभी हमारे यह off page SEO की यह series चल रही है complete SEO का course चल रहा है description box से आपको playlist का link मिल जाएगा एक भी वीडियो आपको मिस नहीं करनी है link building strategies हम discuss कर रहे हैं off page SEO की strategies discuss कर रहे है तो उसमें guest posting हमारे एक important role play करती है तो guest posting जैसा नाम से ही पता चल रहा है कि एक guest की तरह एक invite की तरह आप किसी blogging website पर या किसी के blog पर या किसी की website पर कुछ ना कुछ article या कुछ content आप post करेंगे ठीक है अब इसमें आपको क्या फायदा होगा कि obviously बात है हमने off page SEO में क्या समझा था कि अपनी website के बाहर जाकर अपनी website की popularity करना अपनी website का नाम करना अपनी website के जादे-जादा link build करना लेकिन अभी और किस-किस नामों से जाना जाता है क्योंकि हो सकता है कि आपको थोड़ सा confusion हो कि कहीं पर guest post ये word ना हो तो देखे क्या-क्या हो सकता है कि write for us हमारे लिए लिखी है हमारे लिए कुछ content post कीजिए contribute, guest post, guest contribution, editorial guidelines, contribution post, submit a post, submit a article तो इस तरहा के भी आपको कुछ words देखने को मिल सक पर हैं जिसका मतलब यही होगा guest posting तो आप यहाँ पर guest posting करते हैं जो कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखने हैं सबसे पहला जैसे मैं आपको अर्रेडी बता चुकि हूँ link building जादर जाद अपनी website का नाम देने पर focus नहीं करना है जादर जाद अपनी website के link बनाने पर focus नहीं करना है बलकि यही focus करना है कि content हम अच्छे सा च्छा दें और फिर जो हमारा next priority होगी वो होगा कि उस content में कैसे हम अपनी website को या अपनी veb page के किसी link को हम relate कर सकते हैं फिर वो relation बिठा के वहाँ पर अपने content को कुछ इस तरह से put करना कि एक visitor के लिए उस blogging website के owner के लिए और वहाँ उस website पर जितनी भी audience आएगी उसके लिए वो जो अपने content post किया है वो कहीं ना कहीं valuable हो और यही हमें करना है जादा से जादा value देनी है हमारी audience को जिससे वो हमारी website के बारे में जाने जिससे वो हमारे बारे में जाने हमारे content पढ़कर ही ठीक है तो चलिए सबसे पहले चलते हैं browser पर देखते हैं कि यह जो guest posting website हो दी है इसको हम कैसे डून सकते हैं क्योंकि पहला जो task यही रहेगा कि अच्छी websites जूनना अच्छे ऐसे platform जूनना जहां पर आप एक guest की तरह post कर सकते हैं या फिर guest की तरह कोई blog को post कर सकते हैं तो देखी इसके लिए मैं आपको उच तरीके बताने चाहूंगी सबसे पहला यह कि जो आपका जो भी आप blog post करेंगे किसी की भी website पर हम blog post कर रहे हैं उसका main motive हमारा क्या है मतलब ठीक है हमें अच्छा content provide करवाना लेकिन जो main motive वही है कि हमारी जो website है हमारी जो service है हमारी जो business है उससे related content post करना और वहां से हमारी audience को लेकर आना हमारी website पर ठीक है तो अब यहां पर सबसे पहले हमें अपने niche का ऐसी website जो कि हमारी niche से related है जो कि जिस भी type की service जिस भी type के business में हम deal कर रहे हैं वहां पर उस website पर हम relevant content post कर पाए क्योंकि अगर relevancy नहीं है तो backlinks बनाने का off page SEO करने का कोई भी मतलब नहीं रह जाता आज के time में यह sub zero हो जाएगा अगर relevancy नहीं है तो इसलिए सबसे पहले relevancy हम पहचानेंगे तो दो-तीन ideas मैं आपको दे रही हूँ जैसे एक हम travel blogs की बात कर लेंगे कि अगर manager tours and travel से related आपका business है cap से related आपका business है कुछ ऐसा travel service से related आपको कुछ provide कर आते हो hotels industry से related आपका कुछ business है तो आपके लिए मैं कुछ ideas बता दूँगी उसके अलाबा दूसरा हम जो idea ले लेंगे वो हम ले लेंगे education related या तो आपका school education related या college education related या कुछ skill education related कुछ आपका इस तरह का genre है तो आप मतलब कैसे उनका रून पाएंगे ऐसा हम 3-4 ideas इस वीडियो में मैं cover करने कोशिश करूँगी बाकि आप मुझे comment section में अपने कुछ ऐसे business ideas बता सकते हो तो मैं आपको कुछ suggestions दे दूँगी कि ऐसे इस तरह का अगर आपका business है तो किस तरह की blogging website आपको ढूंडनी चाहिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं travel की तो देखिए अगर में travel related business है तो obviously मैं ऐसी website पर posting करना चाहूंगी जहां पर travel से related या तूर से related या कुछ hospitality sector से related जो लोग हैं वो वहाँ पर कुछ blogs पढ़ते हैं आर्टिकल्स पढ़ते हैं तो इसके रिम आपको simple trick बताना चाहूंगी तो अब देखिए मैं सबसे पहले जो help लेने वाली हूँ वो मैं Google की ही Google search की ही लेने वाली हूँ तो जैसे मैं यहाँ पर simply type कर रही हूँ जैसे guest post ठीक है फिर ऐसे मैं न हमने जो मैं आपको सारे अभी नाम बता हैं वो भी आप यहाँ पर add कर सकते हो और मैं यहाँ पर double extract लगा कर और यहाँ पर for example जैसे मैंने बोला travel तो मैं travel इस तरह से type करूँगी अब होगा क्या travel यहाँ पर type करने से कि मिरको ऐसी website चाहिए है जो कि guest post जहाँ पर मैं कर सकूँ और उसमे travel word आना mandatory है चीक है तो अब देखिए जैसे आपको कई सारे यहाँ पर websites मिल रही है जैसे कि आप देखेंगे तो submit a guest post travel blog तो यहाँ से देखिए ही मुझा idea मिल रहे है यह तो बाकि कुछ यह listing वाली sites है 200 plus travel guest blogging site list है तो अब यहाँ पर यह जो double stack लगा है इसका मतलब यह हो गया कि travel word आना जरूरी है मतलब जो भी मिरको results मिले है उसमें travel word जरूर हो तो travel आप add कर सकते हैं hotels आप add कर सकते हैं that up to you guest post अभी हमने किया तो हम जैसे guest blogging मैं यहाँ पर type कर देती हूँ तो guest blogging भी इसे बोला जाता है okay so guest blog लिख देते हैं एक बार और देखते हैं कि मुझे तो again यहाँ पर कुछ रहा हमारे results आ रहे है अब जैसे हमने यहाँ पर यह travel वाला genre को थोड़ा से explore किया वैसे ही हम आप और भी जो हमारे नीशे है वो आप यहाँ पर जैसे ही esteric के बीच में डाल सकते हो उसी के साथ ही जो मैंने keyword research के time में आपको जो genre पताया था that was cleaning house cleaning से related हमने keyword research की थी एक business की जो कि Delhi में house cleaning services provide करवाती है ठीक है यह मैं इसलिए different different तरीके के ideas आपके साथ share कर रही हूँ जिससे कि आपको हर तरह के business का थोड़ा सा knowledge हो not just कुछ specific types के so जैसे मैंने cleaning में type किया न तो भी आपको काफी सारे यहाँ पर मिल जाएंगे जैसे कि आप home cleaning block देख लीजे janitorial manager देख लीजे एक और मैं site को यहाँ पर open कर लेती हूं चीक है और जो मिल को कुछ अच्छी sites मिल रहे हैं उनको मैं open कर लेती है और इन सब का जो है DAPA हम एक बार चेक कर लेंगे और उसी recording हम जच करेंगे कि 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 साइट पर हमें blog लिखना चाहिए जैसे यहां पर यह सब्मेटर guest post है तो हम इसे को कैसे कर सकते हैं आप देखिए इन सब का मैंने DAPA चेक कर लिया और मिरको travel वाली में तो यह वाली site मिरको समझ में आई तो आपको और भी research करनी है अभी सिर्फ मैं आपको वीडियो बनाने के लिए सिर्फ मैं आपको ideas बता रही हूँ आपको और research करनी है एक दिन आपको सिर्फ इसी चीज़ पर देना है कि आपके basically कि किस sites पर आप अपना blog जो है post करेंगे as a guest तो मैं example ले रही हूँ कि जैसे यह दो sites जो है मैंने choose कर ली है अब सवाल आता है कि जो भी आपने finalize किया है कि आखिर उनमें हम blog post करेंगे कैसे कुछ sites होती है जहांपर simply submit का option आता है simply आप blog लिखेंगे अपने according उसे edit करेंगे और post कर देंगे फिर वो review होगा और अगर उनको अच्छा लगेगा तो वो post जो है visible हो जाएगा दूसरा तरीका होता है कि आप उनलों को mail करते हो mail अपना blog करते हो और आप उनको बोलते हो कि आप इसको submit कराईए आप जैसे यह वाली site है इसमें देखते हैं जो cleaning वाली है यहाँ पर इनको क्या चाहिए एक original article चाहिए उसके अलावा resource section भी आपको मिलेगा कि आखिर यह हमने लिया कहां से है तो यहाँ पर आप अपनी website का link या reference दे सकते हो चीक है उसके अलावा अगर images आड़ कर रहे हो तो free stock photo होनी चाहिए और यहाँ पर आप देखेंगे तो यह बोल रहे है send us an email for price and guest for submission discussion आप यहाँ पर मुझे एक चीज़ समझ में आ रही है कि यह कही ना कहीं चम्मैन को mail करूंगी मेरे blog लिखके तो यह उसके लिए मुझे कुछ मतलब पैसा देना पड़ेगा तो this is not free तो यह side तो मेरे यांस चरही जाती है दोजी के साथ ही यह site का अगर मैं एक बाद देखती हूं तो यहाँ पर जो requirement है यहाँ पर दी हुई है like 1500 words में होना चाहिए sub heading होनी चाहिए heading होनी चाहिए तो यह इसको आप पढ़ सकते हैं उसके लावा यहाँ पर यह clearly बोल रहे हैं सबसे नीचे आपको इनको email करना होगा message आपको directly यहाँ पर नहीं लिखना है अपना पूरा blog post बस आप यह लिख दीचे that I want to write for your website I want to post a guest blog to your website and reply me for the further discussion और इस blog का मैंने पढ़ा है जितना भी मतलब इस site का तो यह मतलब completely free मुझे लग रहा है but still एक पर आप mail करके check कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको submit करना है अब इस तरह से आप submission कर सकते हैं तो थोड़ी से बस महनत आपको करने पड़ेगी लेकिन जैसे हमेशा कहते हूं quality पर focus करना है तो अब सवाल आता है guest blogging किस तरह से blog लिखें किस तरह से content हमारा होना चाहिए अब यह देखिए यहाँ पर word पर मैंने एक blog लिखा हुआ है चीके आप देख सकते हैं इसको बहुत ही simple सा blog है इसका जो title है best places to visit in Europe अब जब भी आप कुछ guest posting के लिए या फिर generally भी जब हम blog लिखें तो इसको एक बार check कर दीजे बहुत ही अच्छी तरीके से paragraph में काफी subheadings के साथ में यह होना चाहिए और सबसे main जो हमारा agenda है कि हम इन blog को post करते time हमारे links attach करेंगे तो उसके लिए भी already चीज़ें यहाँ पर आप underline कर सकते हैं और यहाँ पर जो है link attach कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर क्या गरती हूँ जैसे submit करने से पहले मैं यहाँ पर कोई link attach कर देती हूँ अगर मान दीजे example मैं सिर्फ ले रही हूँ लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपका relevant page और relevant आपकी site ही आनी चाहिए तो देखिए इस तरह से आ गया तो मान दीजे अगर मेरी ट्यूट पैकेज़ से रेलेटेड या ट्रावल या ट्रावल या तॉरिजम से रेलेटेड अगर मेरी कंपनी है मेरा बिजनेस है तो मैं उसकी site यहाँ पर डाल दूगी तो देखिए यहाँ पर आप देखिए चेक आउट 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 इस प्लेस दाट यहाँ पर मैं अपना वो वाला page डाल दूगी जहां से आप booking कर सकते हैं या पर जहां से आप इस तरह के packages इस तरह के tool packages आप खरीद सकते हैं या पर उनके बारे में और जान सकते हैं ठीक है और यह जो हमारा है यह एक example यहाँ पर हो जाएगा अब देखिए जो भी हमारा blog जहां पर भी हमें guest posting करनी है वहाँ पर वो हमें limit देते हैं कुछ कहेंगे 1500 words में होना चाहिए तो यह वाला जोगी 900 के आसपास words है तो आप जैसे आप मैं आपको example बता देती हूँ जैसे readwrite.com काफी important और काफी अच्छी site है guest posting के लिए और इस पर traffic भी बहुत सादा है प्लस इसका DA भी अच्छा है ठीक है तो इन्होंने अपने इस वाले section में contributor guidelines में इन्होंने पूरा लिख रखा है कि आखिर क्या-क्या चीजें इनको focus करनी है क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है अभी जैसे यहां पर यह बता रहे है we would like to have the post that range from 1300 to 3000 words ठीक है तो 1300 to 3000 words है तो इसको हम थोड़ा सा increase कर लेंगे या फिर इसमें एक-दो points और add कर देंगे जैसे कि अभी total यहां पर मैंने जैसे 7 places add की है तो हम इनको 10 places कर देंगे तो जिससे हमारी जो blog post है वो इस limit तक पहुँच जाएगी जितना यह चाहते है उसके अलावा citation, links, relationship यह देखो क्या बोल रहे है कि first two links every post to relevant internal read-write content कि यह बोल रहे हैं कि पहले जो दो links होंगे आपके उसमें वो हमारे ही यानी read-write के ही links के होंगे उसके बाद में अगर आप मान लीजे कोई third party का link देना चाहते है जिस मान लीजे Wikipedia का मैं reference देना चाहती हूँ कोई stats आपने कहीं से उठाया गए data उठाया तो उसका भी आप link दे सकते है और उसी के साथ आप अपने links भी attach कर सकते हैं अपनी website के बस relevancy वहाँ पर होनी चाहिए तो यही यहाँ पर लिख रहे हैं चीक है तो यह आप अच्छे से मतलब हर जो भी site पर आप पोस्ट करना चाहते हैं अच्छी साइड पर वहां पर आपको इस तरह की guideline दी चाहती है उसके अलावा आप देखेंगे तो formatting से related है यहाँ पर की numbers यहाँ पर लिखे हुए हैं percentage है digits लिखा हुआ है मतलब आप इसको अपने recording देख सकते हैं उसके अलावा images हैं तो images का भी यहाँ पर आपको size वगरा दिया हुआ है कि अगर आप blog लिखें तो उसमें इस तरह की images होनी चाहेंगे तो यहाँ पर आप थोड़ा से एक idea यहाँ से ले सकते हैं और उसके अलावा सबसे important कि जब भी हम अपना यहाँ पर post लिखेंगे तो हमें लिखना पड़ेगा तो उसी के साथ में जो भी हमारा post होगा उसके नीचे हमें blogger profile भी देना पड़ेगा यानि जिसने भी यह blog लिखा है उसका profile क्योंकि ultimately हमें क्या करना है हमें अपने business की, हमें brand की हमें promotion करना है बस एक चीज में आपको recommend करूंगी कि यह जो guest posting आप करते हैं यह आपको अपने individual name से करनी है ना कि आपके firm के name से, आपके business के name से ठीक है, क्योंकि ultimately blogger क्या है blogger मतलब एक person जो की लिख रहा है तो यहाँ पर आप अपना जो नाम है या फिर आपके जो client है उनके नाम से आप blogging कीजिए और फिर उसमें अपनी website का जो reference है वो आप दीजिए ठीक है, तो blogger profile में name आजाएगा, name के साथ साथ अपना आप description डाल सकते हैं description के साथ में अपने जो social media platforms है उनके links डाल पाएंगे और फिर last में सबसे important, that is हमारी website, चीक है ये चार चीज़ें तो आपको definitely put करनी है, अब जो description है उसमें अजासमाल नीचाब WSQTEC के लिए मुझे एक blog लिखना है WSQTEC की brand building के लिए मुझे मैं उसका off page कर रहे हूँ तो यहाँ पर मैं अपने description में डालूँगी that I am a digital marketing trainer in WSQTEC तो ना चाते हुए भी जो मेरी description है, उसमें WSQTEC का नाम आए क्योंकि ultimately हम क्या कर रहे है हम अपनी website से बहार निकल के अपनी website का promotion कर रहे है तो जितना जदा हम promotion कर पाएं, उतना better होगा तो यह 4 चीज़ें तो आपको लाजमी डालनी है अपने blogger profile में इसके अलावा भी अगर आप कोई चीज़ आड़ करना चाहते है तो आप कर सकते हैं उसके अलावा जो कई सारी sites होती है वहाँ पर आपको कुछ examples में मिल जाएंगे तो जैसे यह वाली site है तो इसमें बोला हुआ है कि follow us everywhere उसके अलावा यह बोल रहे है कि आपको जो author bio और author profile में क्या लिखना है तो देखें यहाँ पर biographical आपकी definition आप डाल सकते हो अपने बारे में कुछ डाल सकते हो Twitter profile अपनी डाल सकते हो LinkedIn profile डाल सकते हो उसके अलावा social media platform आपके कोई है YouTube है Instagram है Facebook है वो आप दे सकते हो उसके अलावा आपकी कोई personal या फिर अपनी company की website हो या कोई URL हो तो वो आप दे सकते हो और उसके अलावा अपनी एक profile photograph भी दे सकते हो तो आपके picture भी वहाँ पर लग जाएगी यहाँ पर कुछ हर साइट में mostly आपको साइट में अच्छी साइट में आपको इस तरह की information मिलेंगी कि आखिर हम किस तरह से आपको जो है यह blog post जो है submit करना है क्या उसकी guidelines है उसी के साथ ही जैसे our publishing process है तो आप यहाँ पर इधर apply करेंगी जो here वाला link है blogger profile यहाँ पर लिख को दे देंगे अगर हमारा content अच्छा है हमारा content original है तो यह लोग भी even क्योंकि आप खुद ही सोचे इनकी site है अब इतने सारी blogs लिख नहीं पाएंगे एक दिन में तो इसलिए guest blogging इनके लिए भी helpful रहती है और हमारे लिए इस तरह से helpful रहती है कि एक अच्छी website जिस पर काफी अच्छा रहते है उस पर हम अपना जो post है वो submit करवा रहे है जैसे read-write एक अच्छी website है उसी तरह से बहुत सारी websites आप दूण सकते हैं जैसे कि एक और भी आप चीज कर सकते हैं इसे guest blog website है आप इसमें ये है कि जैसे मैंने आपको बताया कि आपके niche से related ही आपको site ढूंड़नी है तो यहाँ पर आपको काफी सारी sites मिल जाएंगी लेकिन उन सभी sites पर आपको जाकर देखना पड़ेगा कि आपका content वहाँ पर relevant प्रूव होगा या नहीं जो audience आपको चाहिए क्या वो उस particular profile पर आएगी या नहीं तो यह था हमारा guest posting I hope पुछना कुछ आपने जरूर सीखा होगा इसी के साथ ही जो भी आप blog post करें बस उसका जो है documentation जरूर करना यानि जो भी उसका link है वो अपनी Excel sheet में जो हमने off page के लिए बनाई है उसमें जरूर शेयर करना है जो भी हम ultimately काम कर रहे हैं उसका proof हमरे पार definitely होना चाहिए और again focus on quality not on quantity आज जो मैंने इस वीडियो में आपको tips बताई है उसमें हो सकता है कि आपको time जादा लगे लेकिन जो भी आपका content बनेगा वो quality होगा original होगा genuine होगा और सबसे बड़ी बात वो actual में कुछ value create करेगा आपकी website के लिए क्योंकि बहुत जादा advance होता जा रहा है Google का algorithm, Google का concept है, काम करने का तरीका बहुत जादा advance होता जा रहा है तो ऐसे मैं हम नहीं चाहेंगे और उसमें हम off-page SEO की एक important link building या फिर मैं कहूं brand building strategy discuss करने वाली हूं आपके साथ और जिसका नाम है press release तो press release होता क्या है पहले तो ये समझते हैं कि देखे कई बार आपके school में college में कोई function होता था और उस function के बाद next day आप देखते थे कि newspaper में छोटा सा article आता था जिसमें उस function के बारे में उस event के बारे में कुछ ना कुछ लिखा होता था तो school वाले college वाले क्यों वो article देते थें जिससे कि लोगों को newspaper के थूँ लोगों को ये पता चले कि हमारे school में event हुआ अब उससे क्या होगा कि हमारे school का नाम होगा हाँ कि XYZ school है और कहीं ना कहीं brand विल्ड होगी तो बस उसी तरीके से अगर हमारी कोई website है हमारा कोई online business है या फिर मैं कहूँ हमारे business की ही website है उस पर और हमारे business ने या फिर हमारी जो भी organization है जो भी हमारे client है अगर उसके पास कोई ऐसी information है कुछ ऐसा content है which is newsworthy तो हम उसको publish करेंगे different different journalism की sites पर या फिर मैं कहूँ different जो press releases है वो हम करने वाले हैं जो भी हमारा newsworthy content है और newsworthy content क्या हो सकता है देखिए या तो आपके company में कोई event हुआ या आपकी जो business है उसमें कोई इस तरह का function हुआ event हुआ उसके अलावा अगर मान लीजे आपकी company ने कोई नया product launch किया है या फिर कुछ भी ऐसा हुआ है जो कि आपको लगता है कि ये एक important जो है news की तरह हम इसको use कर सकते हैं या कुछ ऐसा charity work किया social work किया तो definitely उसको हम use करके अपने brand की अपने business की अपनी website की link building या फिर मैं कहूँ उसकी brand building कर सकते हैं वैसे हमारा main focus तो यह होगा कि कहीं न कहीं on press releases पे हमें कुछ link मिल जाए लेकिन अगर link नहीं भी मिलता तो भी हमारी company का हमारे business का नाम बहाँ पर जाएगा और यही है off page ऐसी हो कि अपनी website से बहार जाकर अपनी website से दूसरे platform पर अपनी website भी popularity करना यानि उसका नाम करना अब PR submission करने के लिए important है कि हमें वैसी sites भी मिलें अब यहाँ पर आपको दो तरह की sites मिलेंगी पहली site जो आपको मिलेंगी वो मिलेंगी कि जहां पर आप directly अपना content पूट कर सकते हो अपनी जो news article है वो share कर सकते हो दूसरे तरह कि आपको जो सबसे जादा जो websites मिलेंगी वो basically एक तरह की आप क्यों समझ लीजे agency type होंगी और वो आपकी जो news है आपका जो article है वो submit करेंगी आगे तो mostly जो agency वाली जो ये sites होती है ये mostly paid होती है बढ़ हम प्राय करेंगे इन में से भी कुछ free अच्छी quality की sites है ढूणने की और तभी हम उनको अपना जो article है news है वो submit करेंगे प्राय करेंगे तो फिर एक ट्राय करते हैं सिंपली मैं याँ पर ट्राय कर रही हूं like PR या फिर प्रेस्ट रिलीज submission sites free okay so free sites मैं याँ पर ट्राय कर रही हूं okay so काफी सारे option बिल रहे है web hospitality ये साइड अच्छी है recommendations इसके अच्छे होता है लेकिन जैसे मैं आपको बोला कि ऐसा जरूरी नहीं है इन्होंने जो लिस्ट बता दी उस पर आप पोस्ट करना शुरू कर दें नहीं उसकी DAPA चेक करने है आपको अब देखिए यहां पर हमें को साइट है जो कि emerging emerging मतला तेजी से grow कर रही है वो लेकिन DAPA आप देखोगे तो काफी जादा कम है लेकिन यहां पर हम देखते हैं जैसे NPR लिखा हुआ है इसका D.E. काफी अच्छा है लेकिन यह काफी पुरानी साइट है पर स्टिल अभी आपना चेक कर लीजेगा इन सभी को open करके और जैसे मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप malls.com पर या फिर जो भी टूल आप यूज़ कर रहे हैं SEMrush यूज़ कर रहे हैं या Ubersuggest यूज़ कर रहे हैं सब पर आपको इसकी authority या फिर एक ranking पता चल जाएगी तो देखी यहां पर यह जो है यह तो कुछ emerging sites हो गई और यहां पर आपको कुछ ऐसी sites मिलेंगी जो की already काफी सादा popular है जब भी मैं बात करूँ तो जैसे इन में कुछ नई sites है इन में आप चेक कर सकते हैं या तो इन में direct option होगा तो submit a news या फिर submit a press release या फिर इन में contact us का option होगा तो वहां पर आप अपनी story या फिर आप वहां पर अपना article न्यूज सब्मिट कर सकते हो आप जैसे newswire है तो इसको मैं use कर चुकी हूँ तो मैं इसी का ही आपको tutorial दे दूँगी और आप क्या कीजेगा कि थोड़ी और site जो है explore कीजेगा इसका DAP चेक कर लीजेगा अभी जैसी यहां पर around 7-6 बता रहा है लेकिन इसको आप जरूर चेक करना और तभी आप इस पर काम कीजेगा ठीक है तो यह देखिए यह वाली इस item यूज वायर today करके और यहां पर सब से पहले तो हम sign up कर लेते हैं और sign up के इधर ही submit news release है यहां पर okay तो हम पहले sign up कर लेते हैं यहां पर आप यहां पर हम जैसी register करेंगे यहां पर देखिए कुछ चीज हम पूछी हुए है that you have a corporate email आपका होना चाहिए उसके लबाब business related website होनी चाहिए not a blog website तो blog websites के लिए यह का जो submit news release है यह आप कर पाएंगे यानि जो आपका news release है जो आपका press release है उसको आप submit कर पाएंगे और फिर यह verification होगा verification होने के बाद में यह लोग यहां पर put कर देंगे आप इससे फाइदा क्या होगा कि जो भी आपका business का नाम आप वहां पर लेंगे for example whsqubtech launching a new course for its student that is completely free त तो अगर मुझे link मिलता है तो well and good अगर मुझे महां पर mention कर देती हूं कि to avail this course visit on this site तो well and good मुझे यहां पर link मिल गया लेकिन at least मुझे मेरी business का कहीं नाम लिखने का मौका मिल रहा है और कहीं ना कहीं मेरी जो presence है वो मैं build कर रही हूं और I think यही off page SEO होता है चीग है तो जैस यह एक site थी ऐसे ही कुछ और website जैसे कि यह वाली website है इसको मैं एक बार explore कर लेती हूं तो कुछ ऐसी sites होती है जो कि आपसे charge करती है जैसे यह वाली site है तो इसमें आप देख सकते हैं कि आप इसमें 30 प्लस free press release submission जो है submit कर सकते हो और यह होगा $8 का चीग है तो approximately आप लगा ल प्रेस्रिलीस की जुरत पड़ेगी हो और कितना आप पे कर सकते हो चीग है बाकी तो मैं आपको free ही suggest करूंगी लेकिन फिर भी अगर आपको कोई अच्छी traffic वाली या फिर अपने नीच से related जो site है वो अगर मिलती है तो उसमें अगर थोड़ा बहुत भी हमें pay करना पड़ प्रिश हो गया सबसे पहले approval होता है तो इसके लिए अगर आपका मतलब ऐसा एक बड़ा विजन है एक लॉंग विजन है तो ही आप press release को use कीजियो और अगें अगर मान लीजे आपके business में कोई इस तरह की news आप नहीं दे पा रहे हैं इस तरह का कोई content नहीं है जो की news वरती तो कोई बात नहीं press release जरूरी नहीं है सबके लिए है इसी लिए मैं आपको एक link building तरीका नहीं बता रही हूं मैं आपको सारे तरीके बता रही हूं जिससे कि you never know आपके business के लिए क्या काम कर जाए उसी के साथी तीसरी चीज हमेशा जब भी आप वो press release submission के लिए article लिखें वहाँ पर आपको ऐसा third party वह article लिखना होगा ऐसा नहीं कि हमारे यह ऐसा हुआ है यह फिर हमारे यह ऐसा हुआ कि नहीं आपको ऐसा हुआ है कि WSQTik में ऐसा हुआ है WSQTik ने यह चीज लांच की उसके अलावा इन्हों ने वो किया तो मतलब यहाँ पर आपको थर्ड पा काफी अच्छा जो आपका आर्टिकल है वो लगता है उसी के साथ ही जितना हो सके क्रिस्प रखी है स्कूल में हमें आर्टिकल लिखाने की प्रैक्टिस की जाती थी बस बही समझ दीजिए कि वह सारे स्किल्स आपकी यहां काम आने वाले एक बहुत ही शौट और क्रिस्प ज जो हमें लिंक्स मिलते हैं वो डू-फॉलू ही होते हैं तो इसलिए हम चाहेंगे कि जादा जादा डू-फॉलू लिंक्स हमारी वेबसाइट के बने तो इसलिए आपको यह कुछ चीज आपको ध्यान रखती है अगर आपके पास ऐसा कॉंटेंट नहीं है जो की नियूस ब बढ़ रहे हैं और उसका नाम है इन्फोग्राफिक सबमेशन इन्फोग्राफिक क्या होता है सम्मिट इसको कैसे करेंगे कौन-कौन सी साइट पर करेंगे सारी बाते करने वाले हैं इस वीडियो में तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करता है सबसे पहले बात कुछ डिटेल, कुछ डेटा, कुछ इस तरह की इन्फोमेशन दी हुई है क्योंकि मुस्ती आपको बता है कि देखिया अगर आपके सामने एक ब्लॉग है बहुत बड़ा सारा चीक है उस ब्लॉग को पढ़ना और मैं कहूँ कि एक इमेज है उसे देखकर ही आप उस ब्लॉ जब इतने जादा popular हो रहे हैं तो इसलिए हम इसको off-page SEO की strategy में जरूर include करते हैं क्योंकि पहली चीज यह audience का experience उधारते हैं और obvious ही बात है हम क्यों SEO कर रहे है हमारा main motive क्या SEO करने का जिससे हमारे audience का experience improve हो अब बात करते हैं कि आखे infographic क्यों important है क्यों जरूरी है तो देखिय पहला reason कि हमारी audience को कुछ value देते हैं और off-page SEO का मैंने आपको number one rule यही बताया है कि हमें अपनी audience को content देना है हमें अपनी audience को value देनी है जब आप अपनी audience को value दोगे तो आपकी website पर आएगी आपके business को जानेगी और यही हम कर रहे हम जादर जादा लोगों को अपनी business के बार मैं बताना चाहते हैं जिससे हमारी brand बिल्ड हो ठीक है यही off-page SEO है तो जब मैं आपको बोल रही हूँ कि कैसी चीज है जो आप अपनी audience को provide करवा के उन्हें value दे सकते हो तो amazing होगा ना तो इसी लिए हम infographic submission करते हैं जिससे की कुछ information कुछ value हम अपनी audience को दे पाएं बदले म बहुत सारी sides है ठीक है लेकिन जो मैं आपको number one पर recommend करूंगी और जो इतने टाइम से डबले स्कुप्टिक के साथ जुड़े हो हैं जो मेरी videos देख रहे हैं उनको पता है कि मेरा सबसे favorite है Pinterest जब भी बात होती है image submission की जब भी बात होगी infographic submission की graphic submission की Pinterest would be on number one on my list so Pinterest आपको graphic यानि कोई ना कोई graphic की बात कर रहे हैं और informational तो जब भी ऐसे कुछ beautiful pictures या फिर inspirational pictures या पर मैं कुछ infographic pictures की बात आती है तो Pinterest का नाम ना है ऐसा हो ही सकता और even Pinterest का सबसे रची बात यह है कि इंडिया में काफी growing face पर है यह तो Google का image वाला section है वो आप open करते हैं तो वहां पर आपको हर fifth या sixth image जो मिलती है वो Pinterest की ही होती है तो SMI क्यों ना हम इस पर तोड़ा सा time invest करें तो description box से आपको Pinterest का complete course मिल जाएगा ज्यादा लंबा course नहीं है complete A की video है जिसको पूरा देख लीजगा आपको Pinterest का पूरा idea clear हो जाएगा क्योंकि Pinterest पर अगर हमारी growth अच्छी है ना Pinterest पर हमारी video जो है rank कर रही है तो वो 100% Google पर भी करेंगी Google के image section में भी करेंगी so Pinterest would be on my number one already इसके बहुत सारे tutorials में लाज चुकी हूँ तो एक और site है जो की infographic submission के लिए best है बहुत ही अच्छी recommend करूंगी that would be visual.li इसको normally visually बोला जाता है तो visually भी काफी साथा अच्छी साइट है इसकी भी ranking जो है Google के image section में बात करूं तो काफी अच्छे जो visually का content है वो rank करता है और काफी non spamming side है तो इस पर आप ज़रूर काम कर सकते है उसके अलावा दूसरी side जो की जब मैंने आपको image submission कराया था तब मैंने बात की थी वो है Reddit Reddit का भी बहुत अच्छा traffic है US, UK में बहुत जादा इसका traffic है इंडिया में भी काफी अच्छा इसका जो growth है वो देखा जा रहा है तो emerging एक site है तो Reddit को ज़रूर यूज करना in case of infographic submission उसके अलावा flickr obviously images के लिए ही है ये और around 2 million से भी जादा इस पर images है काफी अच्छी site है इसको भी आप definitely infographic submission के लिए या image submission के लिए यूज कर सकते हैं उसके अलावा slideshare.net पहले जो slideshare.net था वो सिर्फ ppt's के लिए था जो slides होती थी ppt's होती थे हैं वही submit करते थे लेकिन अभी ऐसा नहीं है यहाँ पर आप कोई भी document pdf और उसके अला थारी like thousands of आपको sites मिर जाएंगी लेकिन एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो है quality quantity पर नहीं focus करना दिन के हजार post कर लोगे और दिन के सिर्फ 5 quality post करोगे ना दोनों बराबर होंगे और मैं कहूंगी 5 post जादा value create करेंगे तो इसी लिए अच्छी site choose करो उसके अलावा Instagram भ बहुत ही अच्छा infographics के लिए और उसमें तो भी save option भी है तो लोग उसको save कर सकते हैं infographics को share कर सकते हैं आप reels में भी अपने जो infographics है उसके templates माप डाल सकते हैं मतलब 4-5 infographics को आप अड़ करके और एक reel भी create कर सकते हैं तो Instagram भी अच्छा option है Facebook भी अच्छा option है चीक है so जहां आपर इजो screen आपको दिख रहा है ये एक infographic है देखिए normal image ही है ये ये जो आपको दिख रही है ये एक image है लेकिन इस image में क्या है इसमें कुछ information है चीक है तो देखिए जैसे 5 tips to keep your chin up to do something impulsive have rituals so यहां पर कुछ information दी हुई है वैसे ही अगर आप ये देखेंगे तो visual content marketing statistics to know for 2020 तो ये देखिए यहां पर कुछ pie charts है कुछ यहां पर लिखा हुआ है text तो मादब ये कुछ ना कुछ information दे रहा है मेरी audience को उसी के साथी ये भी कुछ infographic की ideas हो जाएंगे top 3 area of assistance तो यहां पर आप देख सकते हैं okay so ये कुछ infographics है यानि ऐसे graphics है जहां पर कुछ information है so इसके लि infographics है infographics है वो आप बना सकते हैं नहीं तो canvap पर काफी अच्छे आपको templates मिल जाएंगे ideas मिल जाएंगे okay so वैसे तो आप सारी sites को explore कर लीजेगा मैं आपर reddit पर आपको example दे रही हूं तो reddit पर जैसे हम image वाले section में जाएंगे क्योंकि ultimately infographic क्या है एक image ही है so यहां पर हम upload व अपना title है वो यहां पर लिखने वाली हूं जैसे reddit पर limit है 300 characters की है लेकिन again मैं आपको recommend करूंगी कि 100 characters are sufficient 100 characters में ही आप अपना title लिखिए and यहां पर reddit पर images के लिए description वाला option है वो नहीं है तो इस case में आप थोड़ा सा lengthy इस को कर सकते हैं क्योंकि description नहीं है सिफ title में ही हमें picture को describe करना तो वो आप यहां पर लिख सकते हैं make sure करना है कि वहां पर आपके keywords आए जो कि इस infographic से भी related हो कहीं ना कहीं आपके business या service से related हो okay so जैसे मैं आप लिख रही हूं okay so यहां पर मैंने यह जो title है यह लिख लिया है और यह जो title है इसके नीचे मैं आप लिखूंगी like for more post like this visit www.wscuptech.com ठीक है यह मैंने यहां पर आड कर दिया है अब यहां पर आप जो इसके types है like अगर यह original content है तो आप इसको post कर सकते हैं not safe for work है तो आप कर सकते हैं तो जैसी original content है original content है तो अगर इसको कोई और भी share करता है तो आपको credit मिलेगा तो अगर आपके यह original है तो ही आ अब देखिए यह जो हमारी image है यह यहां पर आ गई है तो मैं इसको कॉपी करके और मेरी जो excel थी तो मैं excel में सबसे पहले जहां पर मैंने इन्फोग्राफिक वाला slide मैंने बना दिया जो off-page SEO मैं करूं तो जैसे हमने यहां पर जितने भी off-page SEO activity की उसके मैंने यहां पर slides ब लिखना है landing page मतलब कोई भी आपका जो क्लिक करके देख पाए कि जो आप बोल रहे हैं जो आप क्लेम कर रहे हैं क्या आपने वो काम किया है या नहीं या नहीं इतने लिंक आपने बिल्ड किये हैं या नहीं तो यहां पर हमने reddit पर जिस तरह से इंफोग्राफिक पेस्ट क या फिर आप यहां पर watermark भी लगा सकते हैं जिससे अगर कोई इसको save भी करें या share भी करें तो आपकी at least brand बिल्ड हो ओके तो इस वीडियो में हमने बात की infographic submission की और बहुत जादा भी हमें यह submit नहीं करने हैं जो भी आप लेकिन submit करें वो quality का होना चाहिए actual में कोई value दे आपकी audience को तभी आपकी brand बिल्ड हो पाएगी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं off-page SEO की एक और link building strategy की और उसका नाम है video submission आज के टाइम में videos बहुत ही जादा popular है इवन audience को भी comparatively images, content से जादा videos देखना जादा पसंद आ रहा है आज के time में तो video submission एक बहुत important technique हो जाती है जब भी हम off-page SEO करते हैं तो यह कैसे करेंगे, कहाँ पर video submit करेंगे, किस format में करेंगे, यह सारी बाते हम करने वाले हैं इस video में तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं तो जैसे मैंने बताया, आज हम off-page SEO की एक और link building strategy देखने वाले हैं और उसका नाम है video submission तो यह बात आपको पता है कि आज के time में बहुत जादा popular है videos हमारी audience को जो videos पसंद आ रही हैं और ultimately हमें हमारी audience को value देनी है हमारी audience का experience अच्छा करना है तो video submission हम करके अगर हमारी website की हमारे business की brand building या link building कर सकते हैं तो इससे best और गया होगा चीक है, so video submission काफी effective technique है लेकिन again जैसे मैं आपको कह रही हूँ कि off-page SEO में मैं आपको जतनी भी techniques बताएं ऐसा ज़रूरी दिनी है कि सारी की सारी आपको apply करनी है ये आप अपनी strategy बनाएंगे अपने brand के according, अपने business के according उसके बाद ही आप अपना video submission करना है या social bookmarking करनी है या infographic submit करना है, image submit करनी है ये फिर आपको देखना है एक बार, ठीक है अगर मेरा जो नीश है, मेरा जो service related या फिर मेरा जो business है, वो मेरा house cleaning से related है जिसका हमने keyword research में भी example किया था तो house cleaning से related, मैं किस तरह की videos जो है submit कर सकती हूँ अब जैसे अगर मैं बात करूँ, अगर मेरा कुछ education related है तो education related तो मैं बहुत सारी videos बना सकती हूँ different tips पर, ideas पर, facts ठीक है और उसको मैं submit कर सकती हूँ जिससे मुझे कही ना कहीं reach और relevant audience मिल पाएगी लेकिन house cleaning में मैं किस तरह की videos बना सकती हूँ तो देखे, यहाँ पर आपको थोड़ सा relate करना पड़ेकर कि house cleaning में आपको चैसे DIY techniques बता सकते हो कुछ ऐसी quick cleaning hacks बता सकते हो और फिर उन videos को submit करके उनके through आप जो है अपनी website पर, अपने brand पर आप वहाँ पर reach लेकर आ सकते हो तो यह चीज आपको देखने है कि किस तरह से आप जो है videos बनाएंगे जो कि आपके business से भी related हो और जिस audience को आप submit कर रहे हो वो videos उनके लिए भी वो कहीना कहीं relevant हो उनके लिए भी कहीना कहीं value create करे जैसे मैं आपको example देने वाली हूँ कि मैंने आपको बताया था हमारे client ते जिनका एक cabs और car का business था तो उनके लिए अगर हमें video submission करने हैं तो हम क्या कर सकते हैं कोई भी मुझे पता है कि person जो है cabs और car से related तो आप क्या videos बना सकते हो लेकिन हम बना सकते हैं travel से related, tourism से related हम short videos बना सकते हैं for example top 10 places to visit in Rajasthan छोड़ी-छोड़ी clips लेकर हम वो उस तरह की videos बना सकते हैं और फिर उसके तुरू हम अपना जो business है वहाँ पर reach लेकर आ सकते हैं तो दो चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखने है video submission के time सबसे पहला जो भी आप video submit करें वो आपके business से आपके niche से related होनी चाहिए और एक और चीज़ें से related होनी चाहिए वो आपके audience के interest पर क्योंकि trending नहीं है अगर video audience नहीं देखना चाहती तो भली आपने कितनी भी मैनत किया उस video को बनाने में audience आपकी divert नहीं होगी चीज़ें तो दो चीज़ें आपको बस ध्यान रखती है चलिए अब हम चलते हैं कुछ ऐसी websites देखते हैं जहां पर आप वीडियो को submit कर सकते हैं तो वैसे तो बहुत सारे platforms जो मैं आपको recommend कर सकती हूं for video submission लेकिन number one पर जो मैं आपको recommend करना चाहूंगी that is YouTube YouTube दुनिया का second सबसे ज़ादा visit किया जाने वाला platform है सबसे ज़ादा use करने वाला social media platform है और यहां का traffic आप सभी को पता है कि कितना ज़ादा है तो YouTube can be a best platform for you अगर आप अपनी videos को submit करना चाहते हैं लेकिन यहां पर एक चीज़ धियान रखनी है कि हमें जो भी video आप submit करें वो आपके business से related तो हो ही लेकिन वो एक हमारे client के लिए यह हमारी audience के यह भी value create करें क्योंकि मान लीज़े अगर आपका business है for example furniture से related अगर आपका business है तो ऐसे में आप क्या videos यहां पर डाल पाएंगे जो कि हमारी audience को value दें और कहीं ना कहीं हम वहां से हम traffic लेकर आ सकें या फिर हमारी एक link building वहां पर कर पाएं या फिर हमारी brand building कर पाएं तो उसमें आप क्या करेंगे आप जिसे furniture का मैं example लेती हूँ तो यहां पर आप कुछ DIY कुछ ऐसी जैसे furniture से related कुछ ऐसी DIY जाल सकते हैं आपके पास अगर कुछ ऐसा product है तो उसकी आप एक अच्छी सी वीडियो बनाके वहां पर put कर सकते हैं लेकिन अगेन वो एक value देने वाली होनी चाहिए ना कि वो एक marketing के लिए video हो तो यह चीज़ आपको धियान रखिए बागी YouTube तो बहुत ही number one है इसके लिए complete course हम आपके लिए लेकर आ चुके है description box में आपको YouTube का complete course मिल जाएगा पूरा course देख लेना और YouTube से भी if you want to earn money तो वो course जो है आपके लिए बहुत साथा important role play करेगा चीक है उसके लाबब जो second tool है जो मैं आपको recommend करूंगी that is Vimeo Vimeo काफी अच्छा tool है और videos की अगर मैं बात करूं video sharing की आपकी बात करूं तो Vimeo काफी अच्छा है और even आप इस पर जो है एक data storage की तरह भी इसको use कर सकते हैं तो Vimeo का भी use आप ले सकते हैं जब भी हम video submission की बात करें और ये जो भी मैं आपको अभी प्लेटफॉर्म्स बता रही हूं ये हाई DA है मतब YouTube का तो 100 है और Vimeo का भी काफी अच्छा DA है और non-spamming ये websites है अधरवाइस आपको thousands of websites मिल जाएंगी thousands of platforms मिल जाएंगी जहांपर आप video share कर सकते हो लेकिन जैसा मैं हमेशा बोलती हूं कि quality पर focus करना है quantity पर नहीं नेक्स टूल जो आपको suggest करूंगी वो है scoop it scoop it भी अच्छा टूल है यहाँ पर आप image भी submit कर सकते हो उसी के साथ साथ आप videos भी कर सकते हो short videos यहाँ पर जाता चलती है बाकि इसके इलावा Instagram हो गया Facebook हो गया तो काफी सारे यहाँ पर आपको जो sites है वो मिल जाएंगी लेकिन अगेन देखिए कुछ भी XYZ साइट पर मत अपलोड कीजेगा link building मत कीजेगा वो spam में काउंट होता है because you never know कि उस website कब वो spam में आ जाए कब वो website जो है उसका spam score बढ़ जाए तो ऐसे case में हमारी website के जो back links है वो भी spam में काउंट होंगे और उसकी वज़े से हमारी ranking बढ़ने की बजाए कम हो जाएगी भली अपने कितनी भी मैनत की हो तो इसलिए जो भी website पर जैसे यह काफी कुछ popular आ रहे है YouTube आ रहे है before uploading a video आप यहाँ पर बात आती है कि जब भी हम videos upload करें तो कैसी video होनी चाहिए पहली तो मैं आपको example बहुत अच्छे से बता दिया कि यहाँ पर आपकी जो भी आप video submit कर रहे हो वो आपकी business से related तो हो ही लेकिन उसके अलावा वो आपकी audience के लिए वेल्यू जनरेट करें तो furniture में जैसे आपको DIY create कर सकते हो DIY ideas इस पर आप बना सकते हो अपनी वीडियो कोई product है उस product की unboxing या उस product को कैसे install करते हैं कुछ ऐसी value देने वाला वीडियो आप बना सकते हो उसी के साथ ही अगर मैं आपको आपको लगता है कि इसमें तो हम क्या ही वीडियो बनाएंगे तो उसमें भी उस product से related आपको वीडियो बना सकते हैं जैसे मैंने जैंपल लिया कि वो हमारे client थे उनके लिए जब हमने वीडियो बनाए तो उसमें हमने बताया कि कैसे आप tools and travel से related हमने महाँ पर information दी जैसे top places to visit in Rajasthan top places to visit in Jappur तो इस तरह का हमने उनकी marketing की तो इस तरह से हमें strategy plan करने पड़ी अब जैसे house cleaning का मैंने example लिया था तो house cleaning के लिए हम क्या videos बनाएंगे तो वहाँ पर आप कुछ ऐसे DIY techniques बता सकते हो कुछ ऐसी hacks बता सकते हो जिसमें आप cleaning से related कुछ ideas दे रहे हो और फिर वहाँ पर आप प्रमोशन कर सकते हो कि भाई अगर आपको ये services जो है डेली में चाहिए complete cleaning अगर आपको चाहिए तो ये आप हम से contact कर सकते हो उसके लावा आजके लिए बहुत popular चल रहा है that is before and after ठीके एक बहुत गंदी सी जगा है उसको आप before दिखाओ और उसको दिखाओ कि कैसे हम इसको clean करेंगे तो वो पूरा cleaning process आप दिखाओ और फिर आप उस video जब वो popular होगी लोग उसको देखेंगे तब आप वहाँ पर port कर सकते हो कि अगर आपको ऐसी services अपने area में चाहिए then we are here, we are providing you the service ठीके तो इस तरह से आपको video marketing के time ध्यान रखना है otherwise जैसे मैंने बताया है YouTube का तो complete course आगया है description box से link उठा लेना पूरा video देखना तो इसी तरह से आपको videos जो है वह submit करनी है बस ध्यान एक चीज़ का रखना है जो मैं हमेशा बोलती हूँ spamming नहीं करनी है कोई भी XYZ video आपको publish नहीं करनी है उसके अलावा reels बहुत जादा popular है Instagram पर तो उनको भी आप consider कर सकते हो और उनसे भी आप popularity गेन कर सकते हो So Instagram का भी complete course आपको WS Cube Tech पर ही मिलेगा So make sure करें सारी जो videos है इनको देखें और क्योंकि SEO बेसिकली जो process यह ना वो बाकी और process से मिलकर बनी हुई है इसमें आपको जो है social media marketing भी थोड़ी पहुत करनी पड़ेगी उसके लाब ग्राफिक डिजाइन भी आपको करनी पड़ेगी content creation भी आपको करना पड़ेगा तो SEO is a bunch So आज की इस वीडियो में off-page SEO की एक और important strategy हम आपके साथ discuss करने वाले हैं और उस strategy उस link building strategy का नाम है Q&A submission या फिर question and answer submission So ये क्या होता है किस तरह से इसे हम करते हैं ये सारी बाते हम इस वीडियो में करने वाले हैं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ question and answers की तो simple सा मतलब है सवाल और जवाब तो जब भी हम किसी ने कोई question पूछा है और उसका जो answer है वो कही ना कहीं हमारे business, हमारी website हमारे blog से related है तो हम उस सवाल का जवाब post करते हैं और ये जितने भी जो Q&A होते हैं ये किसी other platform पर होते हैं ना कि आपकी website पर अब आपका सवाल होगा तो इससे हमें क्या फायदा तो देखिए Q&A submit करने से आपको ये फायदा होता है उस question का answer देते time आप अपने business का अपनी website का अपने blog का promotion कर सकते हैं यानि link build कर सकते हैं आप वहाँ पर अपने किसी website के किसी page का होगा ना amazing कि हम कोई person है जिसे कोई जवाब चाहिए उस जवाब तो हम उससे दे ही रहे हैं उस सवाल का लेकिन उसके साथ साथ में हम उन्हें एक ऐसा link provide कर वा रहे हैं जो कि उनके जवाब से मिलता जुलता है और हो सकता है वो person मेरा potential visitor बन जाए या potential client बन जाए तो पहला फायदा तो यह हुआ दूसरा फायदा यह होता है कि यह जो sites होती है जहां पर Q&A होता है वहाँ पर traffic बहुत जादा होता है तो ऐसा नहीं है कि जिसने question पूछा उसको हमने answer किया सिर्फ वही वो answer पड़ेगा नहीं वो कोई भी person हो सकता है जो कि उस website पर visit करेगा वो उस answer को पढ़ सकता है उस से knowledge ले सकता है और हो सकता है वो आपकी website पर भी visit करे So Q&A बहुत ही important strategy होती है उपपे जासियों में एक चीज में यहाँ पर clear करना चाहूंगी कि बहुत सारे लोग सिर्फ यह समझने है Q&A submission में कि हमें तो जो questions है उनके answer देने है बड़ देखिए कई बार हम यहाँ पर फोड़ी सी tactics लगाते हैं फोड़ी सी strategy लगाते हैं और यहाँ पर हम कई बार anonymously questions भी पूछते हैं और उन questions का answer हम ही देते हैं अब ऐसा क्यों होगा तो अबिस दी बात है इसके लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट डिज रखनी पड़ेंगी so example जैसे मैं ले देती हूँ कि अगर मेरा business है house cleaning से related तो कई सारे मैं ऐसे questions generate करूँगी कुछ अच्छी Q&A sites पर जहां पर house cleaning के बारे में जैसे house cleaning in Delhi के बारे में कुछ query पूछी गई होगी या फिर where you can hire people to clean your house in Delhi इस तरह की questions पूछे गए होंगे और उनका जवाब जो है मैं अपनी किसी दूसरी ID से वहाँ पर submit कर सकती हूँ देखिए ये थोड़ी सी कह सकते हैं थोड़ी सी tactics हैं ये मैं इसको completely blackhead SEO नहीं बोलूँगी क्योंकि वो ultimately जो information वहाँ पर port है वो किसी और के काम आ सकती है बहली किसी ने सवाल पूछा है या नहीं पूछा है बड़ उसके वो काम आ सकती है तो ये blackhead तो मैं इसको नहीं बोलूँगी बड़ ये कुछ tactics हैं जो कि आप लगा सकते हैं while doing off-page SEO तो सबसे पहले तो कुछ sites देख लेते हैं और फिर हम कुछ simple questions and answers भी देखेंगे वैसे तो बहुत सारी sites आपको मिल जाएंगी आप Google पर सर्च कीजिए Q&A submission sites for SEO thousands of sites के links आपको मिल जाएंगे लेकिन हमेशा जैसे मैं कहती हूँ कई सारी websites मिलेंगी लेकिन हर एक पर हमें नहीं करने हैं submission हमें सिर्फ उनी websites को choose करना है उनी platforms को choose करना है जो high quality है जिन पर spamming नहीं है चीक है तो इसमें आप DA जो है उसका check कर सकते हो website का और तभी आप उस पर अपना answer या question सब्मिट करें तो देखिए काफी सारी websites है सबसे जो popular website है उसका नाम है Quora कोरा का 100% आपने नाम सुना होगा और बहुत ही जल्दी हम आपके लिए complete course लेकर आने वाले हैं okay so stay tuned WSQ Tech को subscribe करके रखो तो कोरा एक काफी अची साइट है जब भी हम Q&A submission की बात करते हैं number one पर मैं इसको रखती हूँ उसके अलावा LinkedIn LinkedIn तो एक social media platform है बट still LinkedIn पर भी कई सारे ऐसे questions जो हैं पूछे जाते हैं discussion होते हैं और LinkedIn के अलावा अलावा Instagram और Facebook पर भी आप देखते हो कि लोग कई बार questions पूछते हैं आपने Instagram की story में देखा होगा लेकिन उसका हमें link building से फायदा नहीं होता है Facebook पर हम ये चीज़ कर सकते हैं कि Facebook पर जो भी लोगों ने post किये हैं अपने questions जो उन्होंने अपनी wall पर उनके आप answers दे सकते हो उन discussion में participate कर सकते हो लेकिन अगेन उसमें choose करना वो question ढूणना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है तो इसलिए मैं आपको Facebook, Instagram तो recommend नहीं करूँगी हाँ, अगर कई भी भी आपकी post पर कोई ऐसा question दिखे है कि किसी ने कोई query पूछी है तो वहाँ पर आप अपने answers जो हैं submit कर सकते हो या फिर एक discussion type में आप अपने ही profile पर कुछ चीज़ां put कर सकते हो अपने audience से question पूछ सकते हो फिर उनके answer भी आप खुदी दे सकते हो तो इस तरह की चीज़ां हम कर सकते हैं otherwise मैं आपको recommend नहीं करूँगी but LinkedIn is a good option यहाँ पर आपको question का option होता है और आप question पूछ भी सकते हो answers भी उनके आप submit कर सकते हो उसके अलावा एक और प्लेटफॉर्म है जो मैं आपको suggest करूँगी that is answers.com जिके answers.com भी specifically यह जो site है यह बनाई गई है question and answers के लिए so इसको भी आप consider कर सकते हो उसके अलावा एक दो और sites हैं जैसे ask.com so ask.com भी एक अच्छा option है but इसका इंडिया में इतना ज़्यादा traffic नहीं है तो इसलिए मैं आपको Quora No.1 पर suggest करूँगी answers भी आप ले सकता है otherwise आप normally Google पर type करेंगे Q&A submission sites तो भी आपको काफी सारे options मर जाएंगे आप देखेंगे तो 82 प्लस 135 प्लस sites तो यहां से आप ideas ले सकते हो लेकिन again manually आपको हर एक की D.A.P.A. चेक करनी है उसके लिए मैं आपको Moz.com का जो है tutorial दे चुकी हूँ उसके अलावा आप over suggest पर भी Samrush पर भी किसी की page रहाएं कि आप पर उसकी authority चेक कर सकते हो ठीक है तो काफी सारे options हमें मिल रहे हैं लेकिन 100% जो आपके LinkedIn हो गया Quora हो गया यह आपके top परी रहेंगे तो इस तरह से आप देख सकते हो answers.com यह Yahoo का एक tool था लेकिन अभी यह जो है यह discontinue हो गया है तो यहां पर तो मैं आपको suggest नहीं करूंगी उसके अलावा Wikipedia पर भी आप किसी कीदी μέ понрав links का answers कर सकते हो आप एडिट कर सकते हो वहाँ पर जो articles होते हैं नको एडिट कर सकते हो लेकिन यह बहुत ही कम chances होते हैं कि यह आपके verify होते है और जब यह verify होती है आपके editing आपके answers तभी आपने जो भी वहाँ पर पोस्ट किया है वो अप्लोड होगा तो इसके चांसे बहुत कम होंगे लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके पास एक हाई क्वालिटी कॉंटेंट है और कुछ आपके वास ऐसा सोर्स है जहां से आप एक जैनुएन इंफोमेशन निकाल सकते है तो हम सबसे बहुत लोग इन कर लेते हैं तो इस तरह से सिंपली आपको अपना अकाउंट जो है जो कुरा पर बना लेना है उसके बाद में आप थोड़ा सा अपनी प्रोफाइल को जो है अपडेट करेंगे तो जैसे कि एग्जांपल में आपको दे देती हूं क्यों यह ज़रूरी है तो देखिए यहां पर जैसे यह question पूछा गया है इस question का answer यह जो स्वास माली है इनों ने किया है इनकी जो position है इनकी बारे में जो एक short description है वो यहां पर दिखाई दे रहा है तो ऐसे में जब भी कोई answer हम करें तो obviously हम उसमें अपने efforts जालने वाले हैं तो efforts जा अपडेट करेंगे इस profile वाले section पर जहां पर click करेंगे यह जो यहां पर आपको दिख रहा है उसके बाद में आप अपनी profile को इस तरह से open कर लेंगे और यहां से आप जो है अपने employment credential अपने education credential location अपनी यह चीज यहां पर put कर देंगे ठीक है वैसे इस profile वाले section में ही आपने जितने answers किये हैं जितने questions किये हैं जितने post किये हैं वो सारे यहां पर आ जाएंगे ठीक है तो यह आप देख सकते हैं अब आपको यह चीज ध्यान रखती है जैसे मैं आपको बताया कि कुछ tactics भी हम use करते हैं तो ऐसे में जिस भी particular business के लिए जिस भी particular service के लिए आपको Q&A क करना है उसी नीश की position उसी नीश की जो डिगरी है उसी नीश की education वाली profile आपकी होनी चाहिए तो आप try करें कि अगर आपको इस तरह से answers करने हैं तो आप जो भी अपने employment credential अपने education credential डाल रहे हैं वो उस business से ही related होने चाहिए जैसे example जैसे मैं एक example लेना चाहूंगी जैसे हम तो उनका जब हमें इस तरह से Q&A करना था तो definitely एक person कब कर पाएगा class related या law related answers कब कर पाएगा जब उसकी खुद की position कुछ ना कुछ इस तरह से हो तो हमने जिस person का account बनाया था वो हमारे जो business के जो owner थे जो की खुद एक lawyer थे उन्होंने LLB किया हुआ था LLM किया हुआ था तो definitely उसको इसका answer पता जादा होगा चीक है तो इस तरह से आपको थोड़ा सा जो है वो दिमाग लगाना है और थोड़ा सा सोच कर ही आपको अपने answers अपने profile को update करना है अब चलिए चलते है answers की तरह तो ये वाला जो icon आपको दिख रहा है इस पर click करके आपको काफी सारे questions मिल जाएंगे जिनका आप answers कर सकते हो जैसे की how much does adsense pay you per thousand views तो इसका answer हम कर सकते हैं how do you link your bank account with MIS, SC, SS and TD इस तरह का answer आप कर सकते हो how can we get traffic on a blog तो जो भी आपके interest से related questions है वो ही यहाँ पर आएंगे चीक है उसके अलावा अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे ये तरह के नहीं अपने interest के according नहीं जो keyword मैं चाहती हूँ उस पर ही मेरे को questions मिलें जैसे मैं example ले रहती हूँ जैसे law या फिर मैं एक काम करती हूँ क्लाट मैं सर्च करती हूँ तो क्लाट से related क्या question पूछे गए है तो इसका answer हम कैसे करेंगे पहले तो हम देख सकते हैं कि इस पर totally 101 answers है तो इसलिए हम answer पर click करेंगे और यहाँ पर हम answer जो है अपना लिखना शुरू करेंगे तो अब देखिए जैसे यह question था तो इसका answer जो ह है मैंने यहां से ले लिया है चीक है आप देख सकते हैं तो यह obviously जो हमारे content writer है उन्होंने लिखा था and आप खुद भी लिख सकते हैं बस इसके लिए थोड़ी सी आपको research करनी पड़ेगी तो अगर आप freelancing कर रहे हैं तो obviously answers आपको भी रखने पड़ेंगे तो देखिए इस जानी जिसके लिए हम यहां पर आए हैं that is for creating backlinks ठीक है so अब देखिए यहां पर आपको कुछ वो words ढूंडने है जहां पर आप अपनी website का कोई web page जो है वो attach कर सकते हैं बस दिहान रखना है कि web page जो है वो available होना चाहिए जैसे कि मैं example आपको बता देती हूं जैसे CLAT mock test ठीक यहां पर मैं एक ऐसा keyword लगा सकती हूं जैसे कि यह law prep का ही मैं आपको example दे रही हूं जो भी मैंने client का बताया तो law tutorial जो है यहां पर CLAT का mock test है तो mock test का link में यहां पर लगा दे सकती हूं ठीक है तो मैंने इसको बस select करना है यहां पर हम यह link वाला option है इसको click करेंगे यहां प इस पूरे paragraph में जहां आपको लगता है कि इस word पर एक relevant page जो है वो यहां पर लग सकता है वो आपको यहां पर add करना है उसी के लावा सिर्फ अपनी ही website के लिए नहीं just to अपने answer को और भी जादा verification देने के लिए आप यहां पर कुछ other sources हैं जैसे Wikipedia हो गया उसके अलावा CLAT की जो official website है वहां के कुछ links आप डाल सकते हैं तो यहां पर आपको थोड़ा से एक यह help मतलब ऐसा नहीं कि सर्फ अपने ही links आड करते जाएं कुछ अच्छी authority वाली website के भी links आप अड कर सकते हो जिससे आपकी ज्यादा spamming ना लगे चीक है उसी के साथ ही जैसे अगर मैं बात क क्यादा यहां पर तो complete video आप डाल सकते हो उसी के अलावा अगर आपको इमिज डाल ली है यहां पर तो image भी आप section यहां से add कर सकते हो तो यह image कर सकते हो यहां से आप जो भी image यहां पर इसमें answer में add करना चाहा हो अतना कर सकते हो अब एक सवाल आता है कि हमारे जो answer है वो कि बड़ा एक अच्छा answer देना है जहां से complete information हमारे user को मिल जाए यह करने के बाद में हम simply जो है यह answer पोस्ट कर देंगे तो यह देखिए answer जो है हमारा publish हो गया और यह आपको अपनी profile के answers वाले section में मिलेगा और यहां से आप देखिए जो link हमने attach किया था यह भी open हो रहा है औ और कोई भी person इस पर direct हो सकता है बस एक चीज़ याद रखेगा जैसे एक question है जिस पर करमानीचे 100 answers लोगों ने किये हैं तो टॉप पर वही answer देखेगा जिस पर जादा likes होंगे जादा जिसके views होंगे ओके तो इसलिए आपको quality जादा quality answers देने हैं और काफी जादा answers आप द सबसे best techniques आपको कहन सी लगती है तो मेरी favorite है Q&A क्योंकि इसमें आप सबसे पहले आपकी जो knowledge है वो बढ़ती है आप quality content लिखकर काफी अच्छी reach यहां से आप ला सकते हैं and Quora is my personal favorite so अभी explore कीजिए यह जो जो भी मैंने आपको platforms बताएं इन्ही सभी को आप explore ज़रूर और अगर आपका answer quality है तो उसे top पर आने में या फिर मैं कहूं rank करने में कोई नहीं रोक सकता और वहां से हमारे पास traffic भी काफी जादा आएगा So आज की इस वीडियो में off-page SEO की एक और important strategy या फिर मैं कहूं कि मैं off-page SEO की जितनी भी strategy आपके साथ शेयर किये ना उनमें से यह probably last होगी क्योंकि इसके बाद में हम थोड़ा reporting पर काम करेंगे और उसके बाद में हम शुरू करेंगे Google Analytics and Search Console and Tag Manager यो कि SEO के लिए काफी important role play करते ह तो SEO बाला जो पार्ट है ना like on-page, technical या off-page SEO तो उसकी ये last strategy में आपके साथ शेयर करने वाली हो अगर आपको लगता है कोई और strategy जो मैंने नहीं आपको बताई है SEO से related वैसे तो सब कुछ मैंने clear किया है तो आप मुझे comment section में बता दो मैं आपको video recommend कर दूंगी कि वो जो particular topic जो आप बोल रहे हैं वो कौन सी video मैं आपको मिलेगा तो आप तो भी comment section में बता दो हो सकता है कोई मुझे नया idea ही मिल जाए जो मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया हो बाकी time के साथ जैसे जैसे updates आती चाहेंगी मैं आपके साथ कोई नई चीज आती है कोई नई update आती है त class 10th 12th में हमें exam में आता था na English में article लिखने के लिए क्या होता था article कि कोई topic कोई भी topic random topic दिया जाता था उस पर हमें कुछ information gather करके कुछ हमें एक अच्छा सा article frame करना होता था तो बस ये भी यह है लेकिन यहां पर ही है कि ये articles आपको लिख कर exam में नहीं लिखने है बस आपक article लिख रहे हो वो आपके business से related हो और जहां भी आप उसे paste करेंगे जहां भी आप उसे submit करेंगे वो source भी आपका relevant होना चाहिए तो relevancy बहुत important factor है जो कि आप off-page SEO में cover करेंगे तो एक काम करते हैं कुछ facts कुछ चीज़े में आपको बताऊंगी वीडियो के बीच में बता दूंगी सबसे पहरे ना देख लेते हैं कि जो ये article submission वारी sites होती है यहां कि दिखती कैसी है फिर साथ साथ में आपको ये भी बताती चाहूंगी कैसे article लिखना है क्या उसमें हो यहां पर आप अपनी एक site बना सकते हैं और वह Google के platform मतलब आपको एक space दे रहा है वहां पर आप अपने कुछ pages कुछ अपने जो categories पोस्ट वह क्रेट कर सकते हैं तो यहां पर आप अपनी जो कोई भी ऐसी profile बना कर create करके वहां पर आप अपने article जो है post कर सकते हैं एक तरह से blogging भी करनी है तो उसके लिए भी एक अच्छ उप्चन आप इसको जरूर एक्स्प्लोर कीजेगा उसके बाद में जो कोरा है I know यह एक Q&A वाली साइट है लेकिन यहां पर हम आर्टिकल भी पोस्ट करते हैं in form of answer to that question किसी ने भी कोई question पूछा अगर आपने कोई आर्टिकल आप लिख सकते हो तो आप आर्टिकल के फॉर्म में answer दे सकते हो उसी के साथ ही यह एक साइट है जिस पर frequently मतलब मैं जो backlink करती हूँ that is blogs.findmaster.com उसी के साथ ही जैसे मैं आपको बताया था लेकिन अगें ध्यान रखेगा spamming नहीं करनी है यहां पर आपको चेक करना है कि कौन से साइट जो है वो legitimate है यह नहीं है इसके लिए मैं आपको बता चुकी हूँ आप D.A.P.A. चेक कर सकते हैं उसी के साथ ही spam score चेक जरूर कीजेगा क्यों और time to time चेक करते रहिएगा चीक है जैसे यहां पर आपको पूरी जो है list यहां पर मिल जाएगी तो यह देखिए यहां पर जैसे एक sites.google.com जो मैं आपको बता चुकी हूँ GitHub है जी के उसके अलावा काफी सारे sites आपको मिल जाएंगी इन सबी पर जाकर आप चेक कर सकते हो अब सवाल आता है कि आखिर जब भी हम कोई article लिख रहे हैं तो article में क्या-क्या होना चाहिए क्या चीजों का ध्यान रखना है और बिसकर एक sample article में आपको शेक करना चाहूँ पहला जो भी आप article लिख रहे है उसका जो formation होना चाहिए वो एकदम perfect होना चाहिए जैसे सबसे पहले हमारे title आगया bold letters में फिर हमने यह कुछ यहां पर introduction कर दिया इस पर एक ही link जो है attach कर सकते हैं तो make sure करें कि आप सबसे पहले जो video conditions है जरूर जान लें जिससे कि आपको भी problem ना हो क्योंकि अगर मान लीजे आपने article लिखा उसमें दो दीन आपने link attach कर दिये हैं तो हो सकता है कि वह article जो है वह published ना हो reject हो जाए ठीक है ऐसा हम बिलकुल जाएंगे उसके अलाबा दूसरी चीज जो आपको ध्यान रखनी है वह है originality चीक है एक article देखो ध्यान से सुनो समझो इस चीज को आपने एक article लिखा जैसे मैंने यह article लिखा चीक है इस article को मैंने एक site पर paste कर दिया चीक है एक site पर paste करने के बाद मैं इसी same article को मैं कोई पेस्ट करते हैं लेकिन Google के हिसाब से क्या होगा यह होगा duplicate content यानि प्लेजर में आपका जो content है आ जाएगा तो कोई भी website आपको यह नहीं तो कोई भी website यह नहीं जाएगी कि अगर आपने उनकी site पर कोई भी article पेस्ट किया है तो उसको आप कहीं और भी post करो चीक है तो वै जो है पहले चेक करती है वेरिफाय करती है कि आखिर वो जो article है वो पेस्ट करने लाइक है या नहीं और तभी वो अपने site पर publish किया जाता है चीक है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है उसी के साथ आप देखेंगे तो यहां पर जैसी link अटेच्ट है link जहां पर भी चीज़ आपको ध्यान रखना है और उसी के साथ में एक last में हम एक closure line डाल देंगे और फिर हम इसको different places पर पेस्ट करेंगे तो यह हमने कर लिया source का आपको बहुत ध्यान रखना है जहां पर भी आप पेस्ट कर रहे हैं उसका DAP अच्छा होना चाहिए साथी spam score बिलकुल भ करो original होना चाहिए अगर भली आप खुद लिखें या फिर आप अपने content writer से भी लिखवा सकते हैं लेकिन ध्यान रहे पैरफ्रेजिंग नहीं करना है आटिकल स्पेनिंग नहीं करना है प्लेजरेश कॉंटेंट नहीं लेना है डिप्लिकेट कॉंटेंट नहीं लेना है और फिर आपके आटिकल को हर जो साइट है वो सब्मिट करेगी और आपको कोई नहीं करना है यह कुछ टिप जो मैंने हर वीडियो में बोल रही है लेकिन आप नहीं सुनते हो आप समझते नहीं हो इस चीज को यह बहुत जादा इंपॉर्टन डूल प्ले करती है 2022 में कि स्पै तो जैसे मैंने बताया आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पेज बाक लिंक्स की बारे में पेज बाक लिंक्स आप कहां से खरीच सकते हैं इस बारे में बात नहीं करेंगे बलकि हम इस बारे में बात करेंगे कि क्या आपको बाक लिंक्स खरीदने चाहिए लेकिन गूगल की आप बात ज़रूर मानेंगे तो मैं आपको लेकर चाहिए हूँ गूगल के ही ऑफिशल ब्लॉग पर और गूगल क्या कहता है पेड बैक लिंग्स के बारे में ये जान लेता है तो ये देखिए गूगल का ये ऑफिशल ब्लॉग है developers.google.com slash करके आप देखिएंगे तो आप नॉमली टाइप भी कर सकते हैं कि Advanced SEO by Google तो वहाँ पर आपको काफी सारे ब्लॉग्स मिल जाएंगे इनको आप पढ़ते रहा कीजेगा क्योंकि आप बहुत सारी चीज़ों के बारे में काफी अच्छे ब्लॉग्स लिखते हैं तो अब यहाँ पर एक आर्टिकल है that is about paid links की किची को payment करके आप वहाँ पर अपनी backlinking जो है करवाएं तो इसके बारे में Google क्या कहता है? यह देखते हैं तो यहाँ पर आप इस जो यह है Google's Web Master Guidelines and can negatively impact a site's ranking in search results तो यह कह रहे हैं कि अगर आप जो back links हैं उनको buy करते हो किसी से तो आपकी site की जो search results पर जो ranking है वो negatively effect होगी यानि उसकी ranking जो है वो कम ही होगी और वो हो सकता है आपकी spam में और यहाँ पर एक word लिखा हुआ है कि buying or selling कि even आप भी अगर sell कर रहे हो तो भी आपकी जो ranking है वो negatively effect होने वाली है वैसे इसी वीडियो में आपको यह भी बताऊंगी कि आखिर Google को पता कैसे चलेगा कि यह जो link है यह हमने purchase किया है कि आपकी वो purchase history देखेगा तो देखिए ऐसा नहीं है तो इसके लिए जो Google यूज़ करता है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाली हूँ तो पहले यह बात हमें पता चल गई यहाँ पर एक थोड़ी सी और भी चीज़ लिखी हुई है कि not all paid links violet are guidelines कि सारे के सारे जो paid links है वो जरूरी नहीं हमारी guidelines को violet करें buying or selling links normal part है लेकिन this is not to be done for the manipulation of search results यानि search result की ranking को increase decrease करने के लिए यह buying selling नहीं होनी चाहिए कैसे हो सकता है कि देखिए माल लिजे आपकी कोई अच्छी website है वहाँ पर मेरी website से related जो content है वो put किया हुआ है तो वहाँ पर अगर माल लीजे मैं अपना कोई content जो है वो put करती हूँ और वहाँ पर कोई back links देती हूँ और हो सकता है मुझे उसके लिए आपको pay भी करना पड़े क्योंकि हमने guest blogging में पढ़ा था कि guest blogging में क्या था कि वहाँ पर हम कई सारी आसी हमने website जहां पर हमें pay करना पड़ता है अपना blog जो है post करने के लिए चीक है और जब भी ऐसा होता है तो देखिए इस तरीके का यह टाग लगता है जिसका relation होता है nofollow और यहां पर एक और relation होता है जब मैंने आपको बताया था nofollow और dofollow वाली video आई थी तो उसमें आपको बताया था कि एक और relation जो हम लगाते है that is sponsored कई बार ऐसा होता है कि कोई backlink हमने अपनी website पर बनाया है और उसके बदले में person ने हमें money दिया है कही ना कहीं वह paid backlink है तो ऐसे केस में हम relation sponsored यहां पर लगा सकते हैं कि मतलब यह जो backlink है इसके लिए इस person ने हमें sponsor किया है यानि यह backlink हमने तभी लगा है जब आगे वाले ने हमने money दिया है तो इससे google को पता चल जाता है कि यह जो हमारा link है इसे हमें follow नहीं करना है this is no follow link और यह एक sponsored है यानि इसके लिए money पता कैसे चलेगा कि कोई link जो है वो purchased है या नहीं है चीक है तो देखिए इसका एक बहुत ही simple सा answer है अगर एक website है for example एक website है वो आपको कुछ जो link है वो sell कर रही है आप उससे कुछ links purchase कर रहे हो वो आपकी back linking कर रहे है अपने website पर जब आप उससे purchase कर रहे हो तो आपके जैस बहुत सारे ऐसे लोग होंगे millions of website owners होंगे जो उस website से purchasing कर रहे हैं चीक है तो बहुत ही easy होता है Google के लिए indicate करना कि यह a website है जिससे x y z इतनी सारे जो हमारे दूसरी websites है उनके link generated है और उनकी relevancy भी कुछ नहीं उस website से तो simple सी तो Google का common sense यहां पर काम करता है और जैसा आप समझ सकते हो कि Google का AI इतना strong हो चुका है तो वो detect कर लेगा कि यह जो a website है इस पर जितने भी backlinks बने हुए वो सारे sponsored हैं यानि paid है पैसा लेकर इन्होंने back linking की हुई है चीक है तो वहां पर common चीज आती है कि यहां पर Google को पता चल जाता है कि जब इनके जैसे millions of users को यह backlink दे रही है website जिसका कोई use भी नहीं है दो चीजों का याद रखना है quality जो भी आप backlinking वहां कर रहे हो उसके साथ में एक ऐसा content ऐसी picture ऐसा infographic ऐसी वीडियो दो जो कि audience के लिए value create करें एक quality वहां पर generate हो और दूसरी चीज है relevancy जिस भी website पर आप backlink बना रहे हो आपकी website को content या फिर आपकी website की relevant content ही उस website पर होनी चाहिए ऐसा नहीं हो कि आपकी website है travel से related और आप food वाले किसी website पर जो है blog बना रहे हो या फिर backlinking बना रहे हो तो वह relevancy अलग हो जाएगी तो relevancy और quality का धियान रखे ही backlinking कीजिए तो I hope इस वीडियो में आपको तुदा सा idea मिला होगा कि आखिर backlinking हमें परचेस करने चाहिए या नहीं करने चाहिए यह जो ब्लॉग में आपके साथ शेयर किया है इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तलवा दूंगा वहां से भी इसको पढ़ सकते हैं और भी यह जो वेबसाइट है इसको आपको काफी अच्छे अच्छे ब्लॉग्स काफी अच्छे आर्टिकल्स काफी अ अब डेट होदे रहती हैं तो आप ताइम के साथ खुद की भी जो लर्निंग है उसको स्ट्रॉंग रखिए और की यॉर्सेल्फ अप टो डेट आज की वीडियो बहुत ही जादा इंफॉर्टेंट है उन सभी के लिए जो की एसीओ सीख रहे हैं क्योंकि इस वीडियो में जैसा आपको टाइटल थमनेल से पता चल गया होगा हम बनाने वाले हैं एक एसीओ रिपोर्ट एक एसीओ रिपोर्ट किस तरह से बनाए जाए ऑ जलिए फिर जबदी से वीडियो को शुरू करते हैं हलो एवर्यवाण आई हरमीट वेल्कम यू और जब्लियो की प्लेलिस मल जाएगी 2022 के एकॉर्डिंग हमने कंप्ली एसीओ का कोर्स करवाया है आप यहां पर कुछ चीज है जो टाइम के साथ में चेंज होती रहेंगी कोई और ऐसा टॉपिक जो आपको लगता है कि माम इस टॉपिक पर आपने बात नहीं की है या फिर यह जो चेक्लिस थी यसी हो की इसमें से यह पॉइंट रहे गया है तो आप मुझे कॉमें सिक्शन में बता सकते हो चीक है तो मैं आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक के लि तो जल्दी जल्दी कर देना तो जैसा मैंने बताया आज हम बात करने वाले हैं रिपोर्ट की चीक है अब रिपोर्ट होता क्या है रिपोर्ट का मतलब किसी को यह बताना कि हमने क्या काम किया है या फिर क्या सिचुएशन है तो जब भी आप किसी भी बिजनस का किसी भी क् हमें time to time ये बताते रहना पड़ता है कि आखिर हम कर क्या रहे हैं कितनी आपकी growth हुई है कितनी progress हमने achieve की है क्या हमारे targets हैं तो ये सारी चीज हैं हम उसको अब देखो phone करके बार-बार तो बताएंगे नहीं जी आपका एक keyword rank कर गया है जी आज हमने दो जो है article submission कर रहे हैं अगर आपका short term client है तो आप weekly भी भी भेज सकते हो अगर आपको लगता है कि हम एक ही बार में six month की report भेजेंगे तो वो भी आप कर सकते हो ये आपकी जो initial conversation होती है जब भी आप client के साथ बैठते हो ये अपने manager के साथ बैठते हो कि आगर किस तरह से में reporting कर दी है तो उस time है मतलब like majorly वो जब हम website का project शुरू करते हैं किसी website पर काम करना शुरू करते है उससे पहले वो audit report बनाए जाती है यानि उसमें यह बता दें कि आपकी website में क्या-क्या कमिया है और हम उसको कैसे सही करेंगे क्या-क्या काम हम करेंगे तो उसके लिए में एक अलग से video लेकर लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा अनलेटिक्स वाला जो पार्ट है Google Analytics वो सीखना पड़ेगा सर्च कंसूल हम सीखेंगे तो उसके लिए अलग कोर्स में आपके लेकर आ रहे हूं चीक है तो वो complete हो जाएगा तो हम audit report पर जाएंगे तो report का I guess एक general idea आपको मिली गया हो यह एक ऐसी summary होती है ऐसा एक text होता है या तो कि यह बताता है कि आपकी जो site है आपकी जो site वो किस तरह से perform कर रहे है क्या उसकी performance है it is used to display your SEO results on your website तो जो भी आप SEO कर रहे हैं हम search engine optimization कर रहे हैं तो आप जो भी अपनी website को optimize कर रहे हो उसके जो results है वो किस तरह से आपकी website पर दिख रहे हैं यानि क्या आपकी website पर उन SEO जो हम काम कर रहे हैं उनका क्या फाइदा वहाँ पर हो रहा है बेसिकली क्या impact जो हमारे efforts जाल रहे हैं यह आपके client को भेजी जाएगी या फिर अगर आप किसी project को handle कर रहे हो तो आपके जो manager है उनको भेजी जाएगी कि आखिर हमने क्या काम किया है उसका क्या result आया है तो वैसे जो reporting वाला जो system है यह हर firm में हर organization में अलग-अलग होता है हर client के लिए हम एक अलग त अपने according जो भी आपके organization में है जो भी आपकी agency में जिस भी तरह की report बनाई चाहती है आप उसको follow कर सकते हैं बस यह कुछ चीज़ें आप ध्यान रखेगा okay so अभी एक part है that is essentials of a perfect SEO report अगर आप एक SEO report perfectly चाहते हो तो उसके लिए क्या essentials आपको add करने चाहिए तो सबसे पहले कि starting में ही अपने जो key performance indicators यानी KPI हैं उनको पहले से ही define कर लो पहले से ही clear कर लो कि आखिर अब देखिए KPI होता क्या इसको समझते हैं तो KPI का यहाँ पर मतल रही है मैं कैसे measure करूंगी जैसे centimeter में measure करूंगी या मैं inch में measure करूंगी या मैं meter में measure करूंगी अगर मैं बच्चे की health की बात करूंगी तो उसकी बच्चे की health में कैसे measure करूंगी कैसे मैं बताऊंगी यह बच्चा जो healthy है कि मैं उसका जो weight है उसको consider करूंगी या फिर मैं कितना frequently वो बिमार पड़ रहा है वो जो rate of being ill है उसको consider करूंगी या फिर कोई भी हम ऐसा part जो है उसको हम consider कर सकते हैं बच्चे की health बताते time या उसकी height बताते time तो वैसे ही एक website की health है यानि एक website की performance है उसको आप किस unit में किस basically parameter पर आप judge करोगे जैसे कि mostly जो KPI होता है website के case में वो होता है traffic कि जतना ज़्यादा traffic मतलब website उतनी अच्छी perform कर रही है लेकिन traffic एकलोता KPI नहीं हो सकता अगर आपके keywords rank कर रहे हैं तो वो भी एक KPI है देखे keyword तभी rank करेंगे यानि किसी particular keyword पर हमारी website rank कर रही है तो वो तभी करेगा जब आपने SEO अच्छे से किया होगा और ultimately हम report में क्या बता रहे हैं कि हमने जो search engine optimization यानि जो work किया है काम किया है यह कही ना कहीं आपको result दे रहा है तो जो हमारी keyword ranking है वो भी एक KPI हो सकती है उसके अलावा leads leads मतलब कि आपके पास इतना traffic आया उसमें से इतने जो हैं आपके जो customers जो हैं वो बन गए हैं तो यह भी आपका क्या हो सकता है एक तरह का KPI हो सकता है तो जो भी आपका KPI है तो उसको पहले से ही defined हो और उसी के basis पर हम अपनी report बनाएंगे कि आपका traffic इतना हमने promise किया था यह इतना हो गया है आपकी leads इतनी हमने promise की थी यह इतनी हो गई है आपकी जो keyword ranking है in-in keyword पर यह ranking बढ़ी है पहले इस particular keyword पर आपकी जो है 10th ranking आ रही थी अभी उसी पर ही आपकी 4th या 5th ranking आ रही है तो मतलब progress हमें ही दिखानी है हमारी report में नेक्स चीज आपका traffic और traffic source आप बता सकते हो ट्राफिक जैसे मैंने बोला कि most popular KPI होती है यानि इससे judge होता है मतलब client obviously बात है अगर client को एक time पर एक महीने में उसका 1000 का traffic आ रहा था आपने उसको 5000 करके दे दिया तो definitely client को पता चलेगा कि भाई कुछ काम हो रहा है तो यही आपको करना है तो traffic source भी important है कि organic कितना आ रहा है paid कितना traffic आ रहा है social media से कितना आ रहा है या other website से कितना आ रहा है या Google search engine से कितना आ रहा है तो वो हम यहाँ पर mention कर सकते हैं चीक है again मैंने बोला कर सकते है क्योंकि हर किसी का जो काम होता है हर किसी का जो style होता है प्रिपोर्ट बनाने का वो अलग-अलग होता है next है conversion कि कितने convert हुए हैं हमारे clients अगर जादा तर यह जो चीज़ा यह e-commerce में देखी जाती है वैसे business site में भी आप देख सकते हो business site में कितने calls गए हैं कितने mails गए हैं यह सारी चीज़ हम देख सकते हैं कितनी queries आई हैं कितने जो हैं हमारे conversion forms भरे गए हैं यह conversions हम दिखा सकते हैं उसके अलावा show progress over time अब देखिए आपको मैंने starting में बताया था कि SEO के results दिखने में थोड़ा सा time लगता है तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि भई कि अभी तो हमने काम शुरूई किया अभी तो एक ही महीना हुआ है और अभी तो आपका क्या ही growth हो जाएगी ऐसा हम client को नहीं बोल सकते हैं हमें progress over the time कि देखिए 1000 आपके पहले traffic था अभी 1020 हुआ है तो यह time के साथ में बढ़ेगा उसको बताओ कि over the time आपके क्या growth रहने वाली है एक दिन में आपका कितना रहा है week में कितना रहा है month में कितना traffic रहा है तो यह growth over the time आपको दिखानी है ठीक है कि हम increasing order में ही बढ़ रहे हैं हम decrease नहीं हो रहे हैं कि अगर पहले 1000 था तो हमने 1000 से 900 नहीं करवा है हमने 1000 से 120 ही करवा है next जो month होगा उसमें और यह increasing order में बढ़ेगा तो even अगर आप मान लीचे 6th month की भी report भेज रहे हैं तो उसमें भी आप 1st month से ही चालू करके और अपना graph की form में या फिर pie chart की form में इस तरह से आप अपने जो presentation है अपनी जो report है उसको और भी अच्छा कर सकते है उसके अलावा भी transparent क्योंकि देखिए ultimately आप क्या कर रहे हो किसी person की website को handle कर रहे हो किसी person के business को handle कर रहे हो तो उस person का यानि जो भी आपका client है उसका right बनता है जो भी चीज सच सच है वो आप उन्हें बताईए transparent कीजिए कुछ भी fake उनको analysis मत दीजिए fake hope मस दीजिए अगर आपको लगता है कि कहीं न कहीं किसी भी वज़ा से अगर इस business में कहीं न कहीं lack आ रहा है leads कम मिल रहे है conversion कम मिल रहा है तो आप client के साथ बात कर सकते हो कि हम और क्या initiative ले सकते है तो ये सारी चीज़ें तभी आएंगे जब आप client के साथ में transparent रहोगे false hopes नहीं देनी है client को जो भी हमारी situation है वो हम उनके साथ बताएंगे वैसे ये सारी जितनी भी चीज़े है चलिए तो ये तो हो गया चीज़ें ये चीज़ें आपको ध्यान रखते हैं इसके लावब कोई और point आपको लगता है कि नहीं report बनाते हैं ये चीज़ें का में ध्यान रखना चीज़ें आप मुझे comment section में बता सकते हो अब जैसे मैं आपको बोला कि कुछ sample reports में आपके साथ share करने वाली हूँ कैसे हम इने बनाएंगे क्या के चीज़ें ध्यान रखेंगे तो चलिए फिर reports देखते हैं तो देख सकते हैं आप screen पर जैसे कि ये हमारा एक project है तो मैं आपके साथ दो project जो है वो share करने वाली हूँ कैसे हम इसकी reporting करते हैं कुछ चीज़ें मैंने आपर change कर दी है due to some privacy issue तो ये जैसे हमारे क्लाइम थे सबसे पहले जैसे हमने ये जो platform यूज किया है ये है Google Sheets आप सेम चीज़ को Excel पर भी कर सकते हो लेकिन Google Sheets पर ये है क्लाइम के साथ आप share कर सकते हो और कर रहा है टेकनिकल कोई और कर रहा है तो इसलिए जो है हम Google Sheets का यूज करते हैं जिससे वह हम सबके साथ शेयर सकें चीक है सबसे पहले ये है डेशबोड डेशबोड पर आपकी जो भी मेजर डीटेल्स है वह प्रजेक चाल हुआ URL क्या है क्लाइन क्या है क्लाइन का नाम क्या है ड्रेस क्या है Gmail ID, Password जितने भी जो हमने जैसे मैं आपको बताया था कि कोई भी जो प्रजेक्टे स्टार्ट करने से पहले आप जो है एक पर्टिक्लर Gmail ID जो है एक phone number होना चाहिए, तो वो हमने कर लिया, उसके लावा अगर हम कोई tools वगर यूज़ कर रहे हैं, तो उसका ID, password भी हम add कर सकते हैं, वो मैंने हटा दिया है due to some privacy issue, so obviously बात है, so इस तरह से यह हमारी आजाएगी, उसके लावा कुछ भी आप dashboard पर अपने तरह से add कर सकते हो, 500 quality backlinks क्रिएट करेंगे, यह off-page की strategy है, आपके on-page तो जिस आपको बता ही है कि, once in a while होता है, यानि ऐसा नहीं है कि आपको daily on-page करना होगा, starting में ही हम on-page जो है, जो भी technical faults है, जो भी आपकी website में, जो भी changes हमें करने हैं, वो हम सारे पहले कर देते हैं, और फिर जो frequency, जो time, जो काम चलता रहता है, वो off-page पे चलता रहता है, so simple से चीज़ है, okay, so यह हमारे dashboard होगा है, तो इस तरह से सबसे पहरी चॉक्त पर slider बनानी पड़ेगी, next जो हमारी page आजाता है, इसमें, वो है keywords का, तो यह है हमारी keywords की ranking, चीक है, कि यह हमारे keywords है, इन keywords पर यह जो pages है, हमने यह pages target किये हुआ है, और यह time के साथ में आप देखोगे, तो इनकी ranking जो है, वो यहाँ पर change हो रही है, चीक है, तो यह जो पूरी transparency है, आप देखो, हो सकता है, कई जो ऐसे keywords होंगे, जिन पर आपकी ranking decrease भी हो रही होगी, ऑविसी बात है, क्योंकि आपने keywords change किये हैं, तो decrease भी हो रही होगी, कुछ keywords पर, कुछ पर increase भी हो रही होगी, चीक है, तो यह पूरी transparency आपको यहाँ पर रखनी है, तो यह जैसे एक जो page है, यह आड कर रहा है, that is for March 2022 report, अब इसमें जो हमारे, जो भी हमने links create कर रहे हैं, उनकी status हमने share किया है, क्योंकि keywords हम यहाँ पर share कर रहे हैं, यह हमने share किया है, otherwise एक Google Analytics का part उसमें आएगा, जिसमें हमें data भी थोड़ा client को दिखाना होता है, कि आखिर आपकी जो कितना traffic आ रहा है, वो हम यहाँ पर show करते हैं, उसके अलावा यह on-page SEO, अब on-page SEO में देखिए, आप अलग-अलग pages भी बना सकते हैं, अगर आपकी website पर कम pages हैं, तो आप अलग-अलग इनकी जो pages हैं वो रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने जो है, जितने भी pages हैं, वो यहाँ पर लिख दी है, उनका क्या title होना चाहिए, क्या description होना चाहिए, वो हमने यहाँ पर लिख दिया है, अभी देखिए, यहाँ पर आपने क्ची नोटिस करी होगी, यहाँ पर सिर्फ title description पर ही काम हुआ है, बाकी चीज़ें इसमें इंक्लूड नहीं हुई, reason being, कि यहाँ पर जरुरत नहीं थी इस website पर, लेकिन जो मैं आपको बोला है, और उसके अलावा जो कुछ ऐसी चीज़ें थी, जैसे 301 redirection कहीं लगाना था, तो यह हमने शेर किया है, two title tags थे कहीं पर, तो वो हमने यहाँ पर remove करवाने के लिए बोला है, तो आप देख सकते हैं, कि on page में इस website पर इतना काम हुआ है, लेकिन हम सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, कैसे title लिखना है, description कितना लिखना है, क्या उसकी length होनी चाहिए, 301 redirection क्या होता है, सारी चीज़ें समझ चुके हैं, description box से, आप playlist का link उठालो, सारी वीडियो लिखना, next, यह हमारा off page, अब देखिए, on page और off page की, अलग-अलग जो हैं, आप sheets बना सकते हैं, लेकिन यह हमने combine ही, इसमें रखा हुआ है, just to avoid any confusion, so देखिए, यह image submission है, तो यहाँ पर यह, क्या-क्या image जो है, submit हुई है, उनका landing page क्या है, keyword हमने क्या target किया है, और status उनका क्या है, कई सारे ऐसे भी links होंगे, जो या तो किसी वज़े से remove हो जाएंगे, तो आप उसको inactive कर सकते हो, sheet में से मतड़ आईएगा, क्योंकि वो हमारा एक काम है, जो हमने काम किया है, वो show होना चाहिए हमारी sheet में, तो भली अभी वो inactive हो गया, तो आप इसका status जो है inactive डाल सकते हैं, वैसे ही हमारे sbm यानि social book marking है, तो यह हम क्या कर रहे हैं, इस तरह से आपको यह present करना है, time के साथ में, जो जो आप कर रहे हैं, और यह सारे जो है landing pages के साथ होना चाहिए, जिससे कि client कोई भी यह जो link है, इसको open करके देख सके, कि आखिर क्या काम आपने यहां पर किया है, तो यह आप देख सकते हैं, चलिए, इसलिए इस तरह से हमें यह submit करनी है, next हम देखेंगे, तो sbm के बाद में article submission है, तो देखिए कौन-कौन से article submit हुए है, उनका title क्या रहा है, keyword हमने क्या target किया है, landing page यहां पर दिया हुआ है, और उसी के साथ साथ हमने status भी किया, आप देखिए, जैसे यह red हो गया, तो मतलब यह delete हो गया, किसी भी वज़ासे delete हो सकता है, ऐसा ज़रूर यह नहीं है, आप दिन के अगर 5 जो article दिख रहे हो, तो पांचों के पांचों सब पब्लिश हो जाएंगे, तो जैसे यह delete हो चुका है, तो इसको हमने कर दिया, उसके लाव़ जिनको red mark किया हुआ है, वो अभी तक accept नहीं हुआ है, तो इसलिए हमने इनको इनको इसे red mark कर रखा है, तो हम उनको को suggestions दे रहे हैं, कि इस तरह से आप जो है, article लिख सकते हैं, कुछ इस तरह के हमें चीज़न चाहिए, तो that's completely optional, उसके अलावा ये हमारे quora पर हो गए, quora पर क्या question का answer दिया है, उसका हमारा जो landing page है, वो भी हमने आपर share किया है, उसके अलावा PPT, PDF और video submission की एक ही sheet बना दिया है, तो आप अपने according इसको रख सकते हो, ये देखिए, ये website है, इस पर ये link यानि landing page यहाँ पर share हुआ है, और उसी के साथ ही keyword हमने target किया है, title हमने ये लिखा है, उसी के साथ ही local listing की different different जैसी sites हैं, जहाँ पर आप अपने business को जो है list कर सकते हो, वो हमने यहाँ पर किया है, तो यहाँ जहाँ जहाँ भी pending for approval है, जहाँ भी active है, वो हम यहाँ पर share करने वारे हैं, चीके जी, उसके अलावा हमने competitor analysis किया था, तो competitors के जितने भी हमारे backlinks यहाँ पर आया थे, I hope कुछ आपने इससे ज़रूर सीखा होगा, तो next project मैं आपके साथ शाय कहना चाहूंगी, that is of a school, एक school college का यह site है, तो सबसे पहले तो आप देखेंगे, तो यहाँ पर यह website audit आगी, तो website audit के लिए मैं आपके लिए next report लेकर आँगी, जहाँ पर audit report हम बनाते हैं, तो हमने इस ही में merge कर दिये, आपके website में क्या-क्या चीज़ें जो हैं, वो problem कर रही हैं, तो इस वज़े से हमने उनको बताया है, क्योंकि ultimately client हमें काम कब देगा, client काम तभी देगा, जब हम उनने से बताएंगे, क्योंकि आपके website में ये problem है, हम उसे ठीक कर सकते हैं, तो next आप देखी के, तो इसका on page important है, क्योंकि आपर almost सभी चीज़ें कवर हुई हैं, तो देखिए, जैसे ये page है, इस page का title ये रखना है, description ये रखना है, h1 tag और इसको हमें strong tag भी हमने mention किया, strong tag मतलब इसको highlight कीज़ेगा, तो ये strong tag हमने किया है, s2 tag ही होना चाहिए, s3 tag ही होना चाहिए, उसी के साथ ही, ये जो आपकी इस website पर, जो भी images लगी हुई है, उन images पर ये all tag आना चाहिए, यानि ये image है, इसके उपर ये all tag आएगा, ये image है, इसके उपर ये हमारा tag आजाएगा, तो ये हमने जरूर लिखना है, उसी के साथ ही, इस पर जो भी meta robot tag लगेगा, यानि meta robot tag, मतलब इसको ये जो भी यहाँ पर images है, जो भी content है, इस web page पर, जो भी internal links लगे हों है, उन सभी को आपको index भी करना है, follow भी करना है, ये यहाँ पर meta robot tag जो है, आपको लगाना है, चीके, तो क्योंकि हम जितने भी अभी तक हमने पढ़ा था, कि no follow, do follow tags पढ़े थे, तो वैसे ही index और no index tag भी होता है, तो इस particular web page पर, जितना भी content है, चाहे कोई image है, चाहे कोई और links अटाइज दें, किसी दूसरे page के, उन सभी को index और follow दोनों ही करना है, उसके अलावा canonical tag है, तो canonical tag लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ, तो मैंने आपको अल्रेडी बता चुक्यूं, कैसे आप canonical tag जो है, तो OG graph का हमने tag भी उनको बना कर दिया हुआ है, उसके लावा Twitter graph भी, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, कि default तो available है, लेकिन हमें एक new generate करना पड़ेगा, वैसे ही आप देखेंगे, तो सभी pages की पूरी जो information है, हमने यहाँ पर दे रखी है, तो एक idea है हो, पॉन पेज का आपका अच्छे से clear हो गया होगा, नेक्स जो है technical SEO, तो यह देखिए, technical SEO में कुछ implementation हमें करना पड़ेगा, जैसे कि अगर मैं बात करूँ, search console की, analytics की, GTM की, तो यह तीनों ही updated है, चीक है, तो इसके लिए अलग-लग courses में आपके लेकर आ रही हूँ, उसी के साथ ही, sitemap.exe, तो यहाँ पर बोला जा रहा है, कि यह sitemap available है, लेकिन इसमें कई सारे से pages हैं, जो कि exist नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए हमें नया बनाना पड़ेगा, तो हम sitemap को new create करेंगे, और sitemap इस तरह से जो link है, इनके साथ share कर देंगे, उसी के साथ ही skimma, यह देखे हमने generate करके दिया हुआ है, अगर आपने skimma नहीं पड़ा, तो description box से playlist का link उठालो, skimma या फिर structure data के नाम से video होगी, उसको ज़रूर देखना, उसी के साथ ही हम यहाँ पर देखेंगे, तो यह यहाँ पर skimma जो है लगाना है, यह सभी pages में, home pages में लगेगा, तो obviously सारे pages में लग जाएगा, उसके साथ ही हमारे कुछ links broken है, तो यह broken links की जो हमने sheet है, इनको अलग से बना कर दे दिया है, कि इनको आप यहाँ रिमूव करवाईए, आप इनको ठीक कीजिए, duplicate links हैं, तो इनको हम delete करने के लिए बोलेंगे, ओके, तो यह कुछ जो है technical SEO में चीज़ है, लेकिन technical SEO का complete course हम समझ चुके हैं, जहाँ पर हमने एक एक चीज अच्छे से समझी हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी, जिसमें आपको problem आएगी, तो आप definitely क्या कर सकते हो, उनमें से जो भी website में कमी है, technical fault है, उनको आप suggest कर सकते हो, चीक है, उसी के साथ ही यह ranking है, ranking तुम आपको बता चुकी हूँ, कि जैसे अभी मान लीजे, तो इनिशियल रांकिंग, मतलब जब हमने प्रोजेक्ट उठाया था, तब इनकी ranking जो है कुछ इस थी, और इस तरीके से यह इंप्रूव हो रही है, तो इविन अगर मान लीजे, आप जैसे मामलो यहां पर 36 पे था, यह दोनों जो प्रोजेक्स में आपके साथ शेयर किये, इन से आपका जो रिपोर्टिंग माला एडिया है, वो काभी हद तक क्लियर हुआ होगा, उसी के साथ ही, जो हमारा SEO का कोज था, उसमें काफी सारी चीजें क्लियर हुई होगी, आप मुझे डेफिनेटली पताईएगा, कि कोर्स आपके लिए कैसा रहा, अभी ऐसा नहीं है कि SEO पूरा कंप्लीट खतम हो गया, अभी बहुत सारी चीजें हमें करनी है, काफी सारे प्रेक्टिकल प्रजेक्स हम करेंगे, उसी के साथ में हम Google Analytics समझेंगे, टाइग मैनेजर समझेंगे, साथ ही हम सर्च कंसोल समझेंगे, तो ये सारी चीजें समझने के बाद में, कमबाइन जब हम इससे SEO से करेंगे, तभी हमारा SEO की जो अंडर्स्टैंडिंग है वो बेटर हो पाएगी, आई होप इस वीडियो में आपने कुछना को नया जरूर सीखा होगा, मुझे जरूर कॉमें सेक्शन में बताएगा, कि आपको कैसी लगी ये वीडियो और आपने क्या नया इस वीडियो से सीखा, अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करना बलकुल में मत भूलेगा, और दोंट पगेट तो सब्सक्राइब व्यूब्टेग चानल, थैंक यू सो मुच